देखिए साथियों आप लोग नार्मल संख्या से तो परचित हैं जैसे अगर मैं आपसे बोलूं कि बताईए अगर थार्टीन का 5 में मल्टीपल होगा तो आप सभी जानते हो तो थार्टीन फाइब जा सेक्स्टी फाइब यानि तेरा पच्छे 65 होता है सही लिखाओं गलत है तो सही है लेकिन अगर मैंने कहा कि याक्स वाई का मल्टीपल वाई से कर दीजिए तो आप कहोगे यह कौन सी गड़ित है क्योंकि बहुत से लोगों को नहीं पता है चलिए ठीक है तो कल हमने कुछ क्विश्चन भी दिया था आप लोगों को क्या कोई हमें इसका अंसर बताएगा फटा फट अनामी का चौधरी कल मैंने बहुत कुछ बताया था अब आप थोड़ी सी कोसिस तो करिए गुला फसा अर् सिता सर्मा नेहह गौतम भाई नया नाम के 6 लोग हैं तो अगर मैं एक लोग का नाम बोलूंगा न तो सब लोग अपना-पना जान लेना निस गुपता नेहा मिसरा नेहा बर्मा और तीन हो गए नेहा तिवारी नेहा मिस्रा और नेहा सिंग ऐसे कुछ करके 5-6-7 लोग हैं चलिए इसका अंसर सबसे पहले कौन बताया है और गुला ने भी बता दिया है कृष्णा कुमार ठीक है आए बात करते हैं इनके बारे में डीटील में देखे किसी भी चीज के बारे में जानने से पहले उसकी तह तक जाना चाहिए क्योंकि हम इस कलास को बड़ा बिंदास पढ़ाते हैं अराम अराम से समझ में सब को आना चाहिए हम हड़ बड़ी में रहते हैं ठीक है इनको जल्दी थी वो चले गए तो हमें जल्दी नहीं यह लाइव नंबर है वन एट एटीन आईए देखते हैं इनको करने से पहले यहां पर हम दो चीजें समझेंगे अज सबसे पहले तो यह चर और अचर क्योंकि इनको डीटील में अगर पढ़ना है तो थोड़ा वक्त देना पढ़ेगा ठीक है वक्त देना पढ़ेगा क्या आप लोग चर और बाकी अगर आपके किताब के अकार्डिंग जल्दी-जल्दी पढ़ाएं तो बहुंच जल्दी खतम हो जाएं मैं लेकिन पिर आप सीखो गे या नहीं हमारी गारेंटी नहीं अक अगर हम अपने कार्डिंग पढ़ाएंगे तो आप सीख जाएंगे देखिए कोई भी जो हम ये लेटर यूज करते हैं A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P मतलब जड़ तक ये सबी क्या होते हैं चर होते हैं जिन्हें इंगलिस में बैरियबल कहा जाता है क्या कहता है इन्हें बैरियबल इनकी संख्या लिमिटेड होती है, 26 होती है, डोटल मतलब बैरियबल कुल कितने होते हैं 26 होते हैं देखिए बच्चों जैसे अगर कोई इसी में किचिर किचिर एक ही बात को करने लगता है न तो बहुत गुस्सा लगती पर थोड़ा भी बुद्धी नहीं है क्या अगला देखिए आचरपद अचर को क्या बोलते हैं consistent इस रिकी मतलब जो गिन्थी के संख्या हैं होती जैसे एक, दो, तीन, चार, मतलब, डा, डा, डडा, कुछ भी आनंत तक इनकी कोई limit नहीं होती है ठिक है इन्या क्या बोलते हैं अचर बोलते हैं इंगलिस में कंस्टेंट बोलते हैं इंगलिस की स्पेलिंग मुझे थोड़ा कमारी इंगलिस की तो यह आप जानगे अब इसमें हम लोग को एक और चीज समझना है गुडांक जिन्हें कोफिसीएंट बोलते हैं इंगलिस में यह क्या होता है यहाँ से थोड़ा समझ क Frühakt言 का एक चीज और भी समझना है घातांक गातन को इंगलिस में क्या बोलते हैं इंगलिस वाले बहुत से हैं बताईए लेकिन मैत की भासा में बताईएगा मैत की भासा अलग है इसमें कोई feeling नहीं होती मैत में बाकी और language में तो feeling भी छिपी होती देखिए यहाँ पर समझिए तो हम यह समझ गए यह और यह क्योंकि जो हम करने वाले हैं अभी उसमें यह सब काम लगेगा अभी तैयारी कर रहे हैं के वली उद्द की बस जैसे मैंने लिखा चार यक्स और यहाँ पर लिखा तीन थोड़ा सा यहाँ समझिएगा समझिए यहाँ पर क्या है अगर भगवान थोड़ा सा भी बुद्धी दियें खोपड़ी में भूसा नहीं भरा है तो यह समझना चाहिए कि अगला इंसान अगर कुछ बता रहा है उसे पहले देख लें थोड़ा अपना दिमाग ठंडा करके रखें थोड़ा देर में फिर आगे बढ़ें ठीक है ध्यान दिजिएगा बिल्कूल अप्टेंसर ना लीजिएगा इसमें अगर हम इसको थोड़ा और है कि एकस्पेंड करें तो यहाँ पर देखना इसे हम ऐसा कर सकते हैं बताइए कर सकते हैं कि नहीं ऐसा कर सकते हैं क्यों कि दिखें ऐसा इसको इसलि यह क्या इनके गूरणखंड ही तो ह zijn, Ły mana क्या हुए हैं झालन खंड है न तो हम बताने वाले कि हम वह देखिएगो यहां पर जो यह गिंती है मतलब आचरपद है और जो चरपद है यह जो है वो क्या है गुढ़ांग किसका है यह चरवाले का क्या है गुडांग है ठीक है चरवाले का क्या है गुडांग है अगर पूछा जाए कि एक्स का क्यूब का गुडांग क्या है तो फोर है समझ में एक्स के क्यूब का गुडांग क्या है फोर है कोई डिक्कत इसमें कोई परिशानी किसी को कोई डाउट नहीं न तो यह आप समझ गए अभी आगे काम लगेगा याद रखिएगा आगे कहानी पढ़ते जाओगे एक पॉइंट ना समझ में आगा दूबारा बताने व यहां पर यहां पर यह स्कॉयर का गुडांग क्या है यह स्कॉयर का गुडांग क्या है जल्दी बताईए फटाफट चलिए देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है नहां मिस्रा क्रिफना वही कोई उत्तर भी बताएगा नहीं अच्छा एक बटा दो वाई जेट का पहला जबाब मन्नू ने बताया है बहुत अच्छा मन्नू बेरी गुट मानबें सिंग सतीस ठीक है इसमें अगर मैं पूछू की सिर्फ जड़ी स्कॉयर का गुडांग क्या है जड़ी स्कॉयर का गुडांग यहां पर आप लोग थोड़ा बुद्धी लगाईएगा मन्नू जी गलत है बिल्कुल गलत हो गया न मैंने पूछा सिर्फ जड़ी स्कॉयर का तो जड़ी स्कॉयर को छोड़ के जो भी बचरा वो सब इसका गुडांग की तो है एक बटा दो आई होगा बिल्कुल ठीक है वन अपांट टू वाई अगर मैं वाई जड़ी स्कॉयर का गुडांग पूछता तब तो यह वन अपांटू होता लेकिन मैंने सिर्फ जड़ी स्कॉयर का पूछा था क्या हमारी आवाज तो नहीं कमा रही न कि आवाज तो पूरा है क्या और तेज कर देड ठीक है तो आप यह समझ गए अच्छा घात आंग क्या है इसमें इसमें घात क्या है बताइए जल्दी बताइए इसमें घात क्या है वह देखे जो उपर लगा होई क्या है घात है दो कितना है दो आईए आगे बढ़ते हैं अब यह सब आप लगभग सीख गए इससे जादा इसमें गहराई से जाने की कोई जरूरत भी नहीं है तो इसमें चर और अचर दोनों का सीखना था एक मिनट रुकी हैगा देखने दीजिए कुछ चीजी अब पवर्त यानि गुड़ज ठीक है इसमें आप इसको सीख गए अब आईए हम चलते हैं मुख्य पॉइंट पे आपको पता है जब वेरियेबल्स का हम लोग मल्टीपल करते हैं तो घाते जुड़ जाती है घाते क्या होती हैं आपस में जुड़ जाती है आईए देखिए समझे गाते जुड़ जाती हैं कैसे जैसे अगर हम तीन का गुड़ा चार में करें और पांच करें तो आप सबी इसको बताओ कितना आएक पहलें हर कोई कर लेगा कितना आएका पोलिए फटाफट कितना आएका भया सबको मालूमें ना लेकिन अगर यक्स स्क्वायर का मल्टीपल यक्स और यह यक्स ऐसे करते हैं तो यह थोड़ा अलग होता है बताएंगे इसको ए इसको बी इसको सी मान लीजिए इसको डी मान लीजिए देखिए यह सब अलग अलग कटेगरी के अलग अलग मल्टीपल है बस आपको बिल्कुल ध्यान से समझना है ठीक है और जो भी साथी सेसन को लाइक नहीं किया उनकी जिम्मेदारी है थोड़ी सी क्योंकि हम भी पूरी मेहनत कर रहे हैं बिल्कुल फ आगे बढ़ें चलें ठीक है आईए यह सिंपल सा है आप सबको पता है गुड़ा कर लेते हैं तिन चोग बारा बारा पंचे साथ ठीक है सिल्पा केसरवानी जी बेरी गुड साथ आ गया लेकिन यहां ऐसा नहीं होता है यह दूसरे विरादरी के लोग है क्योंकि आज करके इस्सי कंगी वेक्टर जमाने में आप इससे जदा समझेगी आईए कि अभी मैंने घाट के बारे में बताया था कि गात के बारे में बताया था तो यहां पर कितनी घाथ है और कि प्रोंस आहें कि गडरफे साहे इजियिस के जीनके कौनों घात नहीं होतु ना उन पर एक घ गात मान ली जाती है ठीक है इस पर कोई घात से मतलब नहीं होता है लेकिन जो बरियेबल होते हैं उन पर घात का मतलब होता है ठीक है समझ में आया ना आई ये देखिए अब इसको क्या करेंगे यहां समझी है हाँ मल्टिपल करने पर घाते जुड़ जाती है क्या होता है मल्टिपल करने पर घाते जुड़ जाती है तो जब हम इनका गुड़ा करेंगे तो सबसे पहले यह चीज देखना है कि सभी चर एक समान होना चाहिए सभी चर क्या होना चाहिए समान होना चाहिए और दूसरी बात ये भी देखना है कि उनकी गाते कैसे हैं तो इसमें चर समान है की नहीं इसके पहले तो आपको एक और चीज पढ़ना था सजातिये और बीजातिये पद भी पढ़ना था क्योंकि इसमें सब जरूरी है पढ़ाना आगे की कलास में फिर हम नहीं पढ़ाएंगे आई ये इसको थोड़ा बता देते हैं फिर उसमें भी चलेंगे ठीक है तो ये यक्स ऐसे ही रहेगा इसकी घात दो इसकी घात एक और इसकी घात एक ये फाइनल में यक्स की घात हो जाएगी चार यही आंसर हो जाएगा समझ में आया इसमें देखें इसमें जो भी गुडांक हैं गुडांक का आपस में गुडा हो जाता है तो दो का गुडा तीन में होगा ति ये छे हो जाएगा और जो यक्स का क्यूब है उस पर कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है वो ऐसे का वैसे ही रहेगा ठीक है इसमें भी ऐसे ही होगा 937 यह 27 हो गया और यहां पर थोड़ा अलग है सायद आप लोगों ने नहीं देखा होगा हमारी बेसिक कलासे उसमें मैंने बताया था कि देखिए आप लोग कॉलेज में यह क्लास में है उसी एज उम्र के ہیں अगर हमारी मतलब हमारी नहीं मतलब आप लोगों की अ голос पसंद ना पसंद एक दूसरें से बढ़ेट स्निये तो दोस्ति आतीये मित्रता हो प्यार हो जाता है प्यार हो जाते हैं आप सबी जानते ना है लेकिन अगर थोड़ा अलग रहे म सब कुछ तो रखित ज्यादा रहे टिट्ट्यट कुछ ज्ञान रहे Nos übrig में इस से इसमें क्या होता है मैंने बताया था है आगर बैसिक आपने पढा होगा कि जब यह चर समान समान होते हैं इनकी घाते जुड़ जाती हैं और यह आपसमें एक केłę पद में रह जाते हैं लेकिन दो चर समान नहीं है एक से अधिक चर हैं तो उनकी घाते नहीं जुड़ती वो सब अपना अलग अलग होते हैं ऐसे समझ लीजिए जैसे किसी गर में अगर दो भाई हैं उनकी साधी वादी हो गई है नहीं नभीली दुलहन आ गई है तो अकसर दो चूला जलने लगता है आप सब लीक्तों अलग अलग हैं तो इनका जुड़ेगी नहीं घात इसके भी घात एक है इस पर भी घात एक है लियेbone घदर जूड़ेगी यह 95 27 यह हो जाएगा simpl Oxford आइसे ही रहेगा और यह वाकाatti स्क्वाइर भी ऐसे स्वरी यह जो भी घात है इसकी ऐसे रहेगी चाहे एक लगाईए या फिर मत लगाईए ठीक है तो ये हो गए इसका अंसर समझ में आए लेकिन इसी की जगापर थोड़ा सागर ऐसे होता नो यक्स का स्क्वायर इंटू ये तीन यक्स अगर होता तो ये नो तरिक 27 और ये दो घात और ये एक घाताय से जूड़ जाती तो ये 27 यक्स का घात तीन हो जाता समझ में आ रहा है ना चाप लीजिए फटा पड़ देखिए जो फालतू कमेंट वाले उन्हें बलग कर दीजिए उमीद है मुझे कि वो पढ़ने वाले नहीं है क्योंकि इस कलास में जो पढ़ते हों सीरियस ही होते हैं चोटे बच्चे इतना रात में पढ़ते नहीं इसम कि इसको लिख लीजिए इतना समझ गए आप लोग कि समझ गए ना अच्छा ठीक है तो अगर समझ गए तो एक क्विश्चन बताईए फिर हम थोड़ा सा इसमें और डीटील में आपको बताएंगे पूरा गहराई से मैं पढ़ा रहा हूं जो पेडवाली क्लास बच्चे लेते हैं तीन सो रूपया महीना जमा करके वैसे तो साथ सो से कम होता नहीं है कभी-कभी हो जाता है उसमें भी ऐसे ही पढ़ाते हैं हम तो कही 22 तरहimated नहीं बिलकुल पूरा दिल से बढ़ाते हैं हम ठीक है लेकिन अगर आप पढ़ेंगे तब न पड़बेन करेंगे तो क्या होगा कुछ नहीं होने वाला आए देखिए यह बताइए कि 19 यक्स का घाथ पांच और यक्स और यक्स का स्कॉयर कि इनका मल्टीपल करेंगे तो कितना आएगा अगर समझ गए तो बताइए मनीज पांडे ची आपसे निवेदन है कि आप सांध रहिए कितना आएगा कोई बताएगा अंसर कुछ ऐसे हैं जो चुप रह नहीं सकते हैं और कुछ ऐसे हैं जो बोल नहीं सकते हैं कि इसका सबसे पहला जवाब दिया भाई कृष्णा कुमार ने नैंटीन एक्स पावर एट बता रही है कृष्णा कुमार जी क्या आपका नाम कृष्णा कुमार है कुछ आउर है सतीस गुपता बहुत अच्छे नहा मिस्रा यह लोग वह हैं जो टॉप पे हैं मतलब हंड्रेड लोगों में टॉप पे हैं बाकि सब लोग हैं वह एबरेज में देखे जिंदगी में न दोई लोग का नाम होता है एक जो उपर से नंबर एक पर आता है जो नीचे से नंबर एक पर आता है बस बीच वाले अबरेज रह जाते हैं तो कुछ अच्छा करिए उपर से नंबर एक पर आईए गुड़ा करने पर घाते जूड़ जाती है यह घाते जूड़ जाएंगी तो पांच तीन आठ उननीस यक्स का पावर आठ आएगा बिल्कुल सही है जिन लोग समझ रहे हैं अगर तो अच्छी बात है कुछ और कर लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं चलिए इन्टू वाई इन्टू एक बटा दो इन्टू यक्स वाई अब बताईए इन्टू वाई अपान यक्स इसको पूरा हल करेंगी तो कितना आएगा इसी में थोड़ा कुछ और चीज़ें बता देते हैं इसको आप बताईए कितना आएगा देखते हैं सबसे पहले कौन बता पाता है अगर जो भी थोड़ा सा भी दिमाग लगाएगा कर ले जाएगा मैं बहुत जल्दी जल्दी बोलता हूं कोसिस करता हूं खुद को रोकने की और चलता भी बहुत जल्दी जल्दी हमारे साथ कोई मार्केट नहीं जाता है कहीं पैदल जाता है तो लवट आता है बाहर रास्ता लवट आता है कहता हम नहीं जाएंगे कि रेकिए ठीक है जिनको नहीं पता वो नंग करें हैं ये और नो हम जान जाएंगी क्नको नहीं पता है बहुत अच्छे हैं वह बताते नहीं लिज्जा नायरा नीचे नंबर चल रहा है उस पर इंक्वारी करिए नहीं तो आप पीवीर स्टड़ी एप डाउनलोड करके जाके लिजिए वहां कोई हल्प नहीं चाहिए अलग से आठ X का स्क्वायर Y का स्क्वायर आ रहा है MA नीच का मुझे लग रहा है कि मनीच नहीं से पहले ुटाया भी थीक है देखते हैं अकसर लोगों को नहीं आ रहा है और कोई कोई कहाँ है सायद, सायद इतना आएगा आईये देखते हैं, अक्सर लोग नो, नो, नो बोल रहे हैं बड़े इमांदार हैं ये, ये दिल से इमांदार हैं बता दे रहे हैं को मुझे नहीं आ रहा है उभी लोग तो ऐसे लागे लगाये उल्जाते हैं बेवकूब बनाते हैं को उनको आता भी नहीं और बोलते भी नहीं मुझे नहीं आता देखिए यहाँ पर दो तरह के प्राणी है एक चर है एक अचर है तो हम चर चर को एक तरफ कर लेते हैं आचर आचर को एक तरफ बरियेबल को एक तरफ कांस्टेंट को एक तरफ आई यह फटफट कि तो फोर मैंने लिख लिया यह A B C D Y से लिख दिया इसका कोई मतलब नहीं है थीक है याक्स से याक्स कड़ जाएंगा उपर यहां पर सिर्फ दो बच रहें कि यहां पर यह वाई बच रहा है यहां पर वाई बच रहा है यह शुल सब्सक्राइएuster हो सकता है क्यूं यह गुड़ा का चिन था कुछ लोग confusion रहे होंगे यह गुड़ा का चिन है यह yaks नहीं था अगर यह yaks नहीं था तो सिर्फ यह एक कर यक्स था जो कि यहां से cut गया तो सिर्फ y दू बचा है तू बचा और y बचा है और एक y और बचा है एक ये बचा है y ये वाला एक ये वाला तो final में 2y का square आएगा ये 8 वाट कहां से आ रहा है इन लोगों का जिसका 8 आ रहा था उसका गलत है भाई 8 कहां से आया रहने कुछ गलत कर आएगा ये 1 upon 2 था हाफ था तो कट गया तो 2y तो बचा 2y का square आएगा क्यूं बताइए किसी को कुछ कहना इस पर सही है न वो साक्षी तिरपाठी आपने तो बड़ी लंबी कहाने लिख दिया भाई ये इतना है आएगा चलिए इसको मिटाए हो गया किसी को कोई अपत्ती है तो बताइए इस पर देखिए इसको आएगा समझ में इसके पहले थोड़ा सा हमें और पीछे अभी चलने की जरूरत है थोड़ा और पीछे चलने की जरूरत है पहले हमें आना चाहिए वो क्या बोलते हैं सजातिये और बिजातिये पद लाइक और अनलाइक टम्स हमें आनने चाहिए तो इसमें से कितने लोग हैं जो लाइक टम्स जानते हैं बताइए फटा फट जितने सजातिये पद जानते हैं ते वो सभी ये लिखके कमेंट करेंगे और जितने लोग नहीं जानते वो लिक के कमेंट करेंगे जल्दी करें देखते हैं कितने लोग को पता है सब तक हम इसको रगड पोष देते हैं क्योंकρι इसकी बड़ी सेवा करनी पड़ती है एक बार विगो के मिटाना पड़ता है फिर रगड़ रगड़ के मिटाना फिर पोचना क्या करें गरीबी में बोर्ड नहीं आ पा रहा है धाई लाक रूपया का बोर्ड आएगा डिजिटल वाला वोसिस में है आज आएगा हो सकता है चलिए इधर देखिए हाँ तो बहुत से ऐसे हैं जिनको आता है बहुत से हैं जिनको नहीं आता है ये भी इसी का हिस्सा है ये चैप्टर दस में भी है तो हम अभी पढ़ा दे रहे हैं तो चैप्टर दस में नहीं पढ़ाएंगे ठीक है चैप्टर दस में भी ये है बिजातिये पद अनलाइक टर्म लाइक टर्म ठीक है देखिए इनका मतलब यह है सजातिये जैसा कि नाम से असपस्ट है सजातिये मतलब एक ही जाती कि जैसे आपको पाल मालूम है कि हमारे भारत देश में सब्वेता संस्कृति में साधी बिया अपने जाती में होता है ना मालूम है ना और कहीं दूसरे धरम में कोई कर लिया तो फिर इस देश और समाज की दिश्टी से बहुत बड़ा गुना होता है लेकिन हाँ नियम और जो कानून इस देश का आप किसी से भी किसी भी जाती में किसी भी धर्म में साधी बिया कर सकते है ये कानून कहाता है संभिधान ये काहे के लिए बता रहे हैं क्योंकि इससे संबंदित है सजातिय मतलब जो एक ही जाती का हो लेकिन इसमें दो चीज देखा जाता है सजातिये के लिए यहाँ पर दो चीज देखा जाता है जैसे समझिएगा दो चीज में क्या क्या नमबर एक चर समान होना चाहिए यहाँ पर देख लीजिए सजातिये के लिए क्या क्या चाहिए ठिक है? चर समान चाहिए और नंबर दो घाते समान चाहिए चाहिए समान बोले हैं बराबर देखो इसको सामान नहीं लिखे हैं बस तु नहीं है समान मतलब इक्वल इक्वल ठीक है मोनिका यादो जी बहुत अच्छी बात है मैं देर करती नहीं देर हो जाती अच्छी बात आई यह इधर देखिए यह क्या बन गया सजातिय पद की बात कर रहे थे चर समान और गाते समन तो यह बताईए मैंने लिखा 3x का स्कॉयर और यह x का स्कॉयर और यह लिखा x का क्यूब ठीक है ध्यान से देखिएगा चारो आप्सन चारो आप्सन ध्यान से देखिएगा फिर मुझे बताईएगा x का 5 y 3 और 3x स्कॉयर c वाले में है 9x का क्यूब x का क्यूब और 8x का क्यूब d वाले में है 1 बटा 2x का क्यूब और 3x का क्यूब और 9x का स्कॉयर क्या इसमें से कोई सजातिय पद हैं जल्दी से बोल यह अगर कुछ भी समझ में आये तो यह चारो आप्सन में क्या कोई like terms हैं भाई इतना गंदा गंदा तो अपना नाम लिखे हो मैं क्या बताऊं इनका सिर्फ बात नहीं समझा इनका नाम मुझे नहीं समझ में आ रहा है यह पूछ रहे हैं कि आपके क्लासे होती हैं सब यहां नहीं बताते हैं इसका सबसे पहला जो जबाब दिया है उनका नाम मैं बोलूंगा उनका नाम है सतीस गुपता सतीस गुपता के पहले डॉली ने बताया था बहुत अच्छा बेरि गुड डॉली ने सी बताया था सजातिये हैं और मुझे लगता है कि इन्होंने सबसे पहले बताया था तो हम इससे यह मान के चलें कि आप लोगों को सजातिय पद आता है लेकिन इस कलास में बैठा हुआ सबसे कमजोर छात्र जो है उसको भी आना चाहिए हमारी ये कोशिस है है ना तो फिर हमें बताना तो पड़ेगा ही थोड़ा बहुत आईए फिर इधर देखते हैं सी नंबर आपसंस आई है थीक है तो हाँ सही क्यूं है इस पर भी डिसकस कर लेते हैं सही क्यूं है देखे यहां पर यक्स की घात पहले तो चर समान होना चाहिए कंडिसन दो है चर समान चाहिए गाते समान चाहिए यहां पर चर समान भैने है नहीं बोलिये हां й आ JOE भाईयों और बैनों चर समान अई अब मुझे ऐसा तोывает आती नहीं वह देखो Battery LOE HO Gई एक मिनट यह इसी बाती बोल दिया कि मेरा खामें खराब हो गे जाना नहीं को इधर देखिए हाँ तो इसमें चर समान है लेकिन घाते समान नहीं है पहला यह खरा उतर रहा है दूसरा में घाते समान होनी चाहिए घाते समान नहीं है क्योंकि यहां पे तीन घाते यहां पे दो दो है इसलिए पहला सही नहीं है पहला क्या है यह बिजातिये है यह सजातिय नहीं है दूसरे पर आजाईए इधर साइड में यक्स का पावर फाइब वाई का पावर थ्री और तीन यक्स का स्कॉयर क्या इसमें सजाति चर समान है गाते समान है नहीं न जी तेन जी माफी चाहते हैं अभी हमारे टीम के मेंबर जो है वो छुट्टी पे चल रहे हैं चौदा तारीक से हो सकता है कल से सब जॉइन करेंगे तो वाट्सअप का रिपलाई पिछले एक सबता से किसी का नहीं हुआ सभी नंबर पर हजारों मैसे जाए हैं सब रिपलाई करेंगे आप थोड़ा धैर बना के रखिए धैर बना के रखिए वाट्सअप ओले आईए तो इसमें चर समान भी नहीं है दूसरे में घाते तो स समान वैसे भी नहीं है इसमें पांच घात है इसमें तीन है इसमें दूए इसमें देखिए हां एक चीज और है यहां पर कभी भी जो गुडांक होता है उससे कोई मतलब नहीं होता है जैसे इसके पहले जो गिंती दी गई है उस गिंती से कोई मतलब नहीं होता है ठीक है इ यहां पर तीन है यह सभी चीजों में खरा उतर रहा यह क्या है सजाती यह समझ में इसमें देखिए गिंती से कोई मतलब है नहीं जो आगे लगी है इसमें यक्स है इसमें भी यक्स है इसमें भी यक्स है लेकिन यक्स यक्स तो है प्रॉब्लम यह है कि यहां पे घाद दो है समझ में आए ना इफलेज सजाती है नहीं है देखिए जो डाउट वाले हैं उनको एक बात बता दें कि जो छात्र PVR स्टडी की प्रीमियम कोर्स ज्वाइन किये है डाउट सिर्फ उन ही को बताया जा सकता है क्योंकि हमारे यहां यूटूब पे 3,25,000 बच्चे है तो हम सबको डाउट नहीं बता सकते हैं माफी चाहते हैं सिर्फ यूटूब पे देखिए अगर डाउट पूछना है तो आप प्रीमियम कोर्स ज्वाइन करिए और अगर आपने ज्वाइन कर लिया है फिर भी किसी कारण बस आप कोई मुसीबत आ रही है तो आपको एक अलग नमबर दिया जाता है ठीक है एक प्रकार से समझेए कि हमारा प्रफनल नमबर अलग से तो उस पे आप पूछ सकते हैं अब भी अगर कोई बात रहे गई तो बताईए आप लोग कोई दो सजातिये पद बताईए जल्दी बताईए कोई दो सजातिये पद बताईए तो मिटी इन जाता बस आईए पांडे जी ठीक है परिसान मत रहिए अच्छी बात है आपका नाम बहुत अच्छा है चलिए कि कृष्णा कुमार ने सबसे पहले बताया है और अश्वनी कुमार गलत है बच्चा आपका गलत है गलत है भाईया बाबू गलत है मन्नू तिवारी इन्होंने भी कोशिस किया है सही है इनका भी ठीक है देखिए आप लोग कोशिस कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है जो उनको मैं क्या कहूं जो कोशिस है नहीं कर रहे हैं बस सिर्फ उमीद बना के रखें सब अच्छा अच्छा होगा मतलब पेड़ नहीं लगाना मूँ फैलाक बेटे रहो कि आम गिरेगा आम की जग होगा ठीक है आप लोग मुझे उमीद है कि सजातिय विजातिय समझ गए इससे ज़्यादा और भी बताएंगे तो काफी लंबा हो जाएगा कहानी हां आए देखिए इधर साइड में यह बताईए कि तीन यक्स क्या यह सजातिय पद है क्या यह सजातिय पद है यह मीट माही कोई मीट यह मैं समझ नहीं भा रहा हूं यह सब एक एडी से कमेंट करने के अलग अलग यह सजातिय पद है या नहीं नहीं क्या इसमें कोई सजातिये पद है जिसे निकाला जा सकता है इसमें सजातिये पद है जिसे निकाला जा सकता है आईए देखे बताते हैं इधर साइड में लगवक साब हर कोई मुझे लग रहा है कि जान गया जो नहीं जान गया थोड़ा भ्यास कराना जरूरी है इसलिए मैं करवा रहा हूँ तो बिल्कुल परेसान नहीं होना है यहां पर मैंने एक और भी लिख दिया वाई घात पांच हाँ सिल्पा केसरवानी इजी एस्टडी हरसिता ठीक है बहुत अच्छे इसमें सजातिये पद हैं जिनकी घाते समान हैं जिनके चर समान हैं वह एक जैसे हैं मैंने बताया ना अभी दोस्ती और प्यार वाली बात जो लोग पीछे हो गए उस सुनी नहीं पाए अप लोग हैं ने बूसरा एक्जंपल बताया था आजकल सादी जहाँ होती है जाति समान होना चाहिए ढprints सोंकर है तो सोंकर में ही साधी होगी यादो है तो यादो में ही होगी सिंग है तो सिंग में सुकला है तो सुकला में नहीं यह तोड़ा गलत हो गया तो इन लोग का क्या सिटम मुझे नहीं पता किसी के बारें फिला हल जादा लेकिन हां कहने का मतलब यह है कि यह भारतिये सब्वेता और संस्कृति में ऐसा होता है तो ऐसे यहां पर क्या है इनकी जाती समान होना चाहिए यह सजातिये लिखा है इसमें जाती सब्द लिखा गया है सजातिये सजातिये मतलब समान जाती के समझ रहे ना समान जाती के तो ये और ये समान जाती के हैं दोनों में क्या है एक्स एक्स है तो ये हो गया तीन एक्स का क्यूब और ये हो गया नो एक्स का क्यूब आप सोच रहे होंगे भाईया एक्स तो इसमें भी है और एक्स तो इसमें भी है फिर इसको कहा है छोड़ दे रहे हैं इसको कहें छोड़ दे रहें क्योंकि इनकी पावर अलग-अलग है एक चीजा और भी आप मालूम होगा लोग देखते हैं अगर कोई बहुता बड़ा भिकमंगा है तब भी कोई नहीं पूछता है न तो थोड़ी पावर भी होनी चाहिए कहते हैं लोग वक्त के साथ खैरियत नहीं हैसियत पुछते हैं इसलिए कामयाब बनिये कामयाब बनिये समझ रहे न यह क्या सजातिये हैं यह दोनों सजातिये हो सकते थे क्योंकि इनकी पावर समान है मतलब इनके भी दोई नहीं होआ है इनके भी है लेकिन इनकी जाती अलग-अलग है अब यह सजातिये नहीं समझ में आया ना आया समझ में की नहीं ठीक है आगे चलें कोई दिक्कत इसमें किसी को तो बताईए फटा फट बताईए कोई प्राब्लम तो बताईए आगे चलें भाई तो यह क्या सजातिय नहीं है अब इसमें कोई भी सजातिय पद नहीं बचा है लगबग मुझे लग रहा सभी समझ गये होंगे फिर चेंज करा जाए इस टॉपिक को अच्छा एक और बताईए तीन एक्स हर बार लिख रहे हैं अपकी तेरा हो गया एक्स का थ्री नाइन एक्स का पावर फाइब और दो एक्स का पावर दो क्या इसमें कोई सजातिये पद है क्या इसमें कोई सजातिये पद है पटापट बताईए ऐसा है कोई या नहीं इसपीड ली भाई यहां इतना कम स्पीड में बताने से तो लोग वह ऐसे डर रहे हैं बताईए ठीक है कोशिस करते रहिए इसमें कोई सजातिय पद नहीं क्योंकि कुछ न कुछ अडचन अटक रही यहां पर या तो घात बराबर नहीं है और या तो चर बराबर नहीं ठीक है तो सभी समझ गए कि इसमें और कुछ बताना पड़ेगा सभी समझ गए हैं अब हम चलते हैं इसके जो मुख के पॉइंट है उस पर चलते हैं मीट माही वाई पहले यह बताईए आप हैं कहां से क्योंकि आपकी लेंग्वेज और आपकी बात मुझे कुछ अलग सी लग रही मीट माही और मीट यह तो बोलेंगे ना इंगलिस मुझे कम आती थोड़ा तो यह बताईए कि पंदरा यक्स का घात तीन इसमें से कौन इसका गुड़न खंड या बोलें अपवर्थक नहीं है कौन इसका अपवर्थक नहीं है पहला तीन वाई यक्स वन इसने बताए 15 x का क्यूब में मतलब इसका इन में से कौन अपवर्थक नहीं है अपवर्थक नहीं है बताइक मतलब बिभाजक जिसे बोलते हैं या डिवाईजर कौन है ऐसा जो इसका डिवाईजर नहीं करेंगी टाइम में कैlair जाएंगी कुछ लोग देखो आप लोग ना कुछ गड़बड कर जाते हो अब यह आ dessa बचा फिशन बचाया तो कोई भी बोल रहा बोल रहा है कौई तीन बार बोल रहा है को चार बार बोल लिए ठीक है तो यह वाई कियोंकि इसके जाब हम गुड़नखंद करेंगे तो यह तीन गुड़ा 5 गुड़ा एक्स का क्यूंभी उतना हौसकता है । यह फिर एक कि यहां पर ऐसे कर दिया यहां पर मान लेते हैं कि मैंने ऐसे कर दिया यह बताईए अब इसमें से इसमें से कौन इसका अपवर्टक नहीं है 15 एक्स क्यूब का अपवर्टक नहीं है इनमें से कौन बताईए बहुत जादा टाइम अब इसमें नहीं बिताना चाहिए मुझे लगता है कि इतना ज्यादा पढ़ा दे रहें ज्यादा हो जाएगा कोई चीज उतने गराण करना चाहिए इतना हजम हो जाए आपका पांच चैप्टर खतम हो गया आज मैं चैप्टर पढ़ेंगे आज मैं वही पढ़ाने वाला था लेकिन इसमें यह थोड़ा बचा रहा गया था सिल्पा केसरवानी मानबेंद्र बंधना चोहान मनीशा दिब्या तिवारी डॉली मीट माही माहीरा पंडित रोसनी कुमारी उपेंद्र चोधरी कृष्णा नेहा पर्मा नेहा मिस्रा नेहा सिंग मानबेंद्र सिंग ठीक है नाम बोल लिए खुश हो गये ना आईए इसका का सिंग आप संसा ही क्योंकि यह एक्स का पावर 4 है और इसमें एक्स का पावर 4 तक कहीं है नहीं तो यह सी वाला हो जाएगा ठीक है और इसमें और भी बहुत कुछ है लेकिन कितना पढ़ेंगे हम लोग हां कि आईए इधर साइड में आईए क्या आप लोग इसका मल्टीपल कर सकते हैं कोई है ऐसा खतरनाक आदमी कोई ऐसा डेंजरस है परसंद जो इसको कर सकता हो हूं बताए जबाब दीजी अगर ऐसा है कोई तो कि देखिए यह यह चीजें भी आपको आने चाहिए यह चीजें भी आपको आनी चाहिए कोई बताएगा कितना आएगा नेहा मिस्राजी ने बता दिया कि एक्स का पावर थ्री और एक्स की पावर टू क्यों भाईया सही है और कोई एनीमन क्रिफना कुमार ठीक है बाई नेहा जी का सही है नेहा मिस्रा जी का सही है तो आप सभी ल्चिएम से परचित हैं कोई नया तो है ने इसमें मुझे ने लगता कोई नया है यह बताइए मुझे छोटा सा कुश्चन है नन्हा सा है कि टू थ्री का एल्सीम क्या होगा क्या आप बता सकते हैं बताइए पूरी कहानी बताने वाला हूं थोड़ा सा रुकना थोड़ा सा यह ओबर लोड हो रहा है तोtery का सा हैंग है कोई दिकर नहीं ठीक है हमारी कोशी से सब बहतर होगा अगर थोड़ा लोड लेगा तब आप परिसान नहीं होईएगा सिस्टम है टेकनिकल चीजें हैं कभी कभी थोड़ा बफरिंग हो जाता है तो इसको आप लोग बता लिए जैसे उस तरह से अगर मैं बोलूं कि 4 और 2 का LCM बताईए तो इसका थ मल्सीयम मतलब होता है लीस्ट कॉमन मल्टिपल जिसे हिंदी में लगुत्तम समापवर्थ बोलते हैं जानते हो कि नहीं हम लगुत्तम समापवर्थ और महत्तम समापवर्थक यह सब पढ़े आप लोग महत्तम समापवर्थक का मतलब HCF होता है लेकिन इसमें वर्थ होता है मल्टिपल जो है जैसे पढ़ाया था उसमें अपवर्थे पढ़ाया था उसमें क्या पढ़ाया था अपवर्थक पढ़ाया था दोनों एक दूसरे से संबंदित हैं जैसे अपवर्थक है वैसे का मतलब एक प्रकार से अगर बात करें तो कॉमन ऐसे तो कुछ होगा साइद आए अभी आगे चर्चा करेंगे तो सब क्लियर हो जाएगा हम लोग को फिलहाल इतना इंग्लिस में देखना है हिंदी में इसे लगुत्तम समापुवर्थ बोलते हैं लिख लीजिए कुछ लोग चलिए अच्छी बात है जिनको बेसिक पढ़ना है रात के 9 बज़े से पढ़ सकते हैं वह तो 2 और 3 का LCM 6 हो गया कैसे आपको पता है पहले हम रूल पर बाद में चलेंगे पहले छोटी छोटी कॉमन चीजें आपको आनी चाहिए देखे साथी हों LCM में ऐसा होता है कोई दो संख्याएं जिनका कोई मतलब कामन गुड़न खंड ना हो उनका LCM सदा हमेशा उनका गुड़न फल ही होता है मतलब जो नंबर है उ ठीक है जैसे एक अगर मैं यहाँ पर और भी देता हूं कोड नंबर चार मान लीजिए जैसे मैंने टू लिखा यह फाइब लिखा और यह सेबन लिखा इनका अगर हम LCM बोलें तो आप बिना कुछ किये आधा मिनट में बता ले जाएंगे बताईए बता ले जाएंगे न जब आप तो दे दीजिए मैं थोड़ा इसमें स्याही भर देता हूं सर्माईए नहीं और हाँ जो नए साथ ही जुड़े हमारे वो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें आपकी जिम्मेदारी है और कलास को सेयर भी किया करिए अपने कि अगर आप लोग थोड़ा सपोर्ट करेंगे तभी यह गाड़ी आगे बढ़ने वाली है इसका सबसे पहला जबाब दिया है अनेहा मिस्रा जी ने प्रियंका राज दूसरे नंबर पर हैं कृष्णा कुमार तीफरे नंबर पर हैं ठीक है बहुत अच्छे चलिए इनका LCM 7070 होगा बिना कुछ किये बिना किसी लाग लपेट के आप गुड़ा कर दो बस सिर्फ मल्टीपल कर दीजी LCM हो गया लेकिन ध्यान रहे यह नियम उन्ही पर लागू होगा जिनके कोई कामन फैक्टर नहीं है यानि कामन अपवर्तक नहीं है जिने हिंदी में बात कॉमन बोलते हैं ठीक है आईए देखिए एक और बताईए जैसे मैंने लिखा वन थिरी फाइप और मान लेते हैं कि मैंने दो लिख दिया अब बताईए इनका LCM कितना होगा जरा सोचिए और बताईए कितना होगा आप समझ गया होंगे कहानी तो हम आगे बढ़ते हैं सब टॉप पर हो जाएंगे यही जलनतों में खा ले रही है इस्टूडेंट में यही प्राउब्लम है अभी कोई गंदा सा वीडियो हो भद्दा सा उसे जरूर सेयर करेंगे अभी मैं किसी को गाली दे दूं तो यह सब वायरल कर देंगे देखो देखो माइस्टर होके घर था फिर नहीं सोचेंगे कि हम अगर सेयर करेंगे तो सब लोग गाली बाज ہو जाएंगे सब लोग गंदे हो जाएंगे ना इस तो मैं उसमात वाला वीडियो सांब अखर हो किस्ता करृण जाएंगे हम तो पीछे हो जाएंगे कि इसका अंसर ठीक है सब का गुड़ा कर लेंगे एक तीन पचे पंदरा दूना तीस कितना जाएगा 30 कि कितना जाएगा 30 अगर इनके HCF की बात करें यहीं पर तो क्या होगा आप इसको समझ गए ना इनके कोई कामन फैक्टर नहीं है आपस में किसी भी नंबर के इस लिए इनका सिर्फ और सिर्फ गुड़ा करके ही LCM निकाल लिया जाता है ठीक है आएए आगे अब हम कुछ नए नए तरीके नए तरीके तो नहीं फिलाल नए कोईश्चन पर चलते हैं आपको अंतर समझाते हैं इसमें बताईए जैसे मैंने चार छे और आठ ले लिया अगर इनका LCM करेंगे तो क्या इनका डारेक्ट गुड़ा करके कर सकते हैं नई अब मैं कम समय में ज्यादा पढ़ाओंगा बोलूंगा कम देखूंगा ज्यादा आओ इधर देखो इनमें common factor हैं इनमें जो factor हैं वो common है एक दूसरे के इनका थोड़ा मैं explain कर देता हूं तब इन पे आता हूं जैसे वन लिखा वन के अगर factor करेंगे तो वन अकेला है इसके आगे नात्मा पीछे पगावाली कहानी है इसके कुछ नहीं है कोई नहीं थिरी की बात करें तो थि यह यह योगी महराज हैं इनके भी कोई नहीं है एक खुदा है बगवान एक खुद है बस दो की बात करें तो यह बी ऐसे ही है लेकिन यह लड़के वच्चे वाले हैं फैमली वाले हैं इनके भावी भी भी है आजी आजा नाना का की सब हैं इनका अगर मैंने लिखा तो इनका 1 भी फैक्टर है 2 भी है 4 भी है इनका लिखा तो 1 भी है 2 भी है 3 भी है 6 भी है समझते जाईए मैं जो बताने वाला हूँ एट का अगर लिखा तो 1 2 4 8 इनमें और उनमें अंतर क्या है समझिए इनका सिर्फ मल्टीपल करके ही ल्सीम निकाल लेते हैं डारेक्ट गुड़ा करके क्यूं क्योंकि इनके कोई कामन एक्टर नहीं है और होंगे काय जूट वोल रहें में संजा साव रही वन सब में कामन न है semi कोई fire इनकी कोई गिंति नहीं होती है इनकी कोई grew नहीं नहीं होता हैकंदो इसमें कोई कॉमन गुड़ा कर्दें या भाँ कर्दें कोई फरक नहीं पड़ता है अलकिन जोड़ा घटाया नहीं जा सकता क्योंकि एक जोड़ने या घटाने से फ़रक बहुत बड़ा पड़ जाता है तो इसमें कोई common गुड़नखंड नहीं है अगर इसे थोड़ा और detail में बोले तो one को छोड़ कर वन को छोड़कर कोई और कॉमन गुड़न खन नहीं लेकिन इसमें भी ऐसा है क्या कि रोसनी कुमारी बताइए रियांक कसवधन इसमें ऐसा नहीं है क्योंकि इसमें वन को अगर छोड़ दें तो इसमें देखिए दो सब में कॉमन है आगर 4 इसमें भी होता सन्योग वस तो 4 भी common था लेकिन गड़बड़ा गया अब नहीं है बात समझ में आ रही ना उसके बाद हम LCM में ये भी देखते हैं जब संख्याएं 2 से अधिक हैं जब 2 से अधिक हों तो हम वो भी देखते हैं कि कोई गिंती जो सिर्फ 2 में common हो उसको भी गेरते हैं ठीक है तो सिर्फ 2 में common ये 4 है इसको भी हम गेरेंगे इसे ठीक है समझ रहे हो ना आप लोग अब क्या करेंगे हमें अगर LCM final करना है तो क्या करेंगे जो सब में common था पहले उसे एक बार लिखेंगे 2-2-2 उसके बाद जो 2 में common था उसको भी एक एगर लिखेंगे जैसे ये 4 फिर जो किसी में common नहीं था उसको भी लिखेंगे समझ रहे ना आप लोग लेकिन हम की यह क्या है पता है हम लोग तो फैक्टर निकाल रहे थे क्या यह सही होगा क्या LCM के लिए यह सही नहीं होगा क्योंकि हम लोगों ने उस तरह के फैक्टर तो निकाले नहीं उन्हें क्या बोलते हैं अब आज ये गुड़न खंड निकालेंगे न हम अगर LCM निकालेंगे तो अब आज ये गुड़न खंड निकालेंगे क्या इस तरह से LCM निकाला जा सकता है क्या इस तरह से ल देख्राइल संस निकाला जा सकता है अप लोगों को लग रहा है देखें गुढर्ण खंडवी दो थरह होते अभी तक हम से वह जब गुढर्ण खंडबोलते आए हैं फैक्टर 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 लेकिन वो दो तरह के होते हैं कैसे एक भाज्य गुडनखंड होते हैं एक अभाज्य गुडनखंड होते हैं आई ये बात करते हैं अभाज्य गुडनखंडों की ठीक है इनको यहीं पर छोड़ देते हैं क्योंकि यह लाइन अलग है मैं इनको कुछ और बताने के लिए लिख रहा था ठीक है इनको मैं क्या लिखा था टू भी लिखा था फोर भी लिखा था ये एक दूसरे से कट पिट रहे थे हैं ना तो उमीद है कि आप समझे होंगे इसमें हमने आपको सिर्फ और सिर्फ फैक्टर बताया ल्सीम की बात करेंगे अभी थोड़ा रुकिये रुकिये बताएंगे वो भी बताएंगे वो भी बताएंगे वो भी बताएंगे थोड़ा रुकिये सबर करिए पहले तो हम यह समझ लेते हैं कि आखिर LCM का मतलब क्या है क्योंकि हम जब पढ़ते हैं डीटियल में पढ़ते हैं ना आई यह जल्दी-जल्दी से समझते हैं LCM का वास्तों में मतलब क्या है देखिए जैसे अगर मैंने नंबर लिखा दो नंबर छोटे-छोटे हैं फोर और एट अगर हम फोर और एट का LCM आप से पूछें तो आप सभी बता लोगे ना क्या होगा अभी-अभी मैंने बताया था लीस्ट कॉमन मल्टीपल यह होता LCM का फुल फार्म लीस्ट मतलब छोटे फे छोटा कॉमन मतलब कॉमन यह उभायनिस्ट हिंदी में बोलते हैं मल्टीपल मतलब गुड़ज तो वो सबसे छोटे से छोटा गुड़ज यानि सीधी-सी देशी भासा में बोलें तो वो छोटी से छोटी संख्या जो इन दोनों संख्याओं से कट जाए वही LCM होगी वो छोटी से छोटी संख्या जो दोनों से भी भाजित हो जाए पूरी तरह से बस वही अंसर है मिताली सिंग नेहा मिस्रा दिब्ब्यातिवारी रूपेश ठीक है तो भाईया हो इन दोनों से कट जाए अगर हम बात करें फोर की तो ठीक है फोर फोर से तो completely divide है लेकिन फोर जो है वो 8 से पूरी तरह फे divide नहीं होगा कहने का हमारा तात्य पर ये है कि जो फोर है वो 8 से इस तरह पूरी तरह divide नहीं होगा लेकिन अगर हम 8 को ले ले तो भाईया 8 ले ले तिन से दुनों काम चल जाएगा कैसे क्योंकि 8 में अगर हम फोर से भाग करें तब भी 0 आएगा और अगर 8 में हम 8 से भाग करें तब भी 0 आएगा सेस्पल यनि इसका आंसर क्या होगा 8 होगा बिना किसी नियम के बिना कुछ किये आंसर आ गया बताई ये आया ना सभी को आया ना ठीक है बिना किसी नियम के कुछ किये हम direct answer निकाल लेंगे अभी एक और देखिए जैसे हमने एक नंबर ले लिया फोर और एक नंबर ले लिया 12 बताईए इसमें दोनों में LCM क्या होगा सोच के बताईए आईए अभी बड़े बड़े गिंती भी करेंगे आप लोग ये मत सोचना कि ये बच्चों आला उनका दर्द और तकलिफ कोई समझ ही नहीं पाता है जो अंदर ही अंदर खुद को गरी आते रहते हैं कि पढ़ा काया नहीं बच्चपन में मर काया नहीं जाता तू अब मैत काया नहीं पढ़ाता नहीं तो ऐसा नहीं करना बिल्कुल भी देखिए इसमें वो छोटी से छोटी गिंती जो इन दोनों संख्याओं से कट जाए पुरी तरह दोनों से तो अगर हम देखें तो फोर तो फोर से कट जाएगी पुरी तरह लेकिन बारा से भी वो गिंती कटनी चाहिए तो भाईया बारा से भी अगर कटेगी तो वह 12 ही होगी क्योंकि 12 जो है वह फोर से भी कट जाएगी और 12 यह नहीं 12 से भी कट जाएगी ठीक है यह यह नि कहने का तात्य पर यह है कि इसका LCM क्या होगा वन टू टैल होगा लेकिन रुको अभी थोड़ा सबर करो अगर मैं इसमें थोड़ा बदलाओ कर दूँ ऐसे अब देखना और मैंने ऐसे लिख दिया भई आप बताओ अब इनका LCM क्या होगा आप बताईए इनका LCM क्या होगा आप बात अलग हो गई या वो ऐसे नहीं रहा गई जल्दी बताईए देखिए अब यहां पर जाहिर सी बात है कुछ बात कहानी सब अलग हो गई इसलिए हो गई है किसलिए अलग और बता रहा हूं देखिए तीन गिंती हो गई वो छोटी से छोटी संख्या इनका अलसीयम होगी जो इन तीनों से पूरी तरह कट जाए तीनों से बिना किसी नियम के आप सोच के बता एक पर कि मान लेते हमने बीफ ले लिया बीश तो चार से भी कट जाएगी दस से भी कट जाएगी लेकिन पंदर नहीं कटेगी कहे गर ना इस50 का ड़िकार नहीं है तो भीफ नहीं होगा क navy ले ये लोग जो साथ और डर सोपे जा रहा हैं लोग की आखिया किन बंदयagner क्या कि नहीं इनकी अखिया खुली हमारे बंदें तीस नहीं कटेगा क्यूं तीस इससे कट जाएगा इससे कट जाएगा लेकिन फोर फे और इससाठ के नीचे भी कोई हो सकती हम मान लेते हैं चलिए साठ है इनका इल्सियम क्या होगा साठ अब इनको हम पारंपरिक तरीके फी लगाते हैं जो इनका धरम है धरम करम जई से होता है आए उस तरह से करते हैं गुडनखंड भी दि अभी तक तो ये कोई विधी नहीं थी ये बुजवल हो रही थी हां जैसे पहली बूझा जाता है हम लोग अभी तक उत्तर वैसे बूझ रहे थे लेकिन यह मैथमेटिक्स है इसमें सिर्फ बूझने से काम नहीं चलने वाला है इसमें कुछ नियम कानून मालूम होना चाहिए हमने लिक्राइब 4 और 15 15 इनके सब्सक्राइब करने की लिए प्राइम हंगे लिखेंगे रूण हैे फरीं अपर के बारे में हम आपको 90 अचलियों इनके पराइमप्र क्या होंगे दो इनके क्या होंगे दो गुड़ा 5 इनके क्या होंगे तीन गुड़ा 5 है न होंगे की नहीं अब क्या करेंगे हमें क्या करना इनमें LCM लेना है तो हम यह कोशिस करेंगे जो नंबर पहले तीनों में कौमन है उसको पहले घेरेंगे क्या कोई गिंती तीनों में कौमन है कोई तीनों में कौमन है मनोज बताइए नहीं कौमन है तीनों में कोई गिंती कौमन इसको भी घेरेंगे जो जो मैंने घेरा है उसको लिख देंगे याद रहे एक एबार लिखेंगे ठीक है अब जो बेचारे छूट जा रहे थे किसी की पार्टी में सामिल नहीं थे इनको भी लिख लेंगे ये दो और ये तिन 20 – 25 – 20 – 피부 20 – 260 ये अंसर यिस तरह से lcm किया जाता है जब 3 गिंती दी गई हो मैंने सबसे पर दिन गिंती बताह दिया पहले इसको नहीं बताना था वह जया टिक है अगर यहीं पर 2 गिंती दी गई होती तो आईये 2 लोग इन्ती वाला पहले बताता हूं जैसे माल लेते हैं 12 दिया गया होता और 18 दिया गया होता कि तो 12 और 18 का कैसे करते मिनट के लिए देख लीजिए पहले 12 के गुड़नखंड करेंगे दो दूना चारती यह 12 यह अभाज यह गुड़नखंड कहलाते हैं अब आज गुड़नखंड और गुड़नखंड में आखिर क्या अंतर है आप कहोगे इतना कले चिल्लाए जा रहे हो लेकिन अंतर नहीं बताए अभी वेक्के दिन में बता देंगे अगले दिन कामाई सकल देखने आओगे जरूरी है अकेले रात में क्या दिवालों से बात कर क्या हुए इसके फैक्टर हो गए अब इनको मैं मिटा सकता हूं इधर साइड से तभी इनकी रोशनी दिखेगी नहीं तो यह बहुत ज्यादा लंबा चोड़ा फैला है उनका दिख नहीं रहा है इनका अंसर कुछ लोग फटा-फट कमेंट कर रहे हैं 36 आरा ठीक है देखि है तो अगर आप देखिए तो दोनों में common 2 है अब ये टू बचारां अकेला है इसका कोई जोड़िदार है नहीं यह थिरी भी जोड़िदार है तो यहां पर लिखिंगे LCM जो दोनों में common था उस जोड़े से एक एक निकाल लेंगे इस में से एक दो ले लिए इसमें से ए सब्सक्राइब दो त्याहिए छेत्रीक अठारा दूना छतिस कितना आगे थार्टी सिक्स कि तो एकदम आसान वाला था न अभी एक चीज और बताएंगे आप मुझे यह बताओ भाईया ए रजल जी बताओ तो इधर अगर यक्स और यक्स स्कॉयर का लसीम बोले तब का होग इसको भी जानो यह भी आपके देश के नागरीक हैं बताइए और आप लोग अभी तक कलास को लाइक नहीं करें हो क्या चाहिए मतलब आरती वारती उतारना पड़ेगा तब करेंगे का सभी जितने भी साथी जुड़े हैं नए पुराने अगर अभी तक वो पीवीयर स्ट सब्सक्राइब नहीं करें तो सब्सक्राइब कर लें और सामिल हो जाएं 3.5,5 लाख साड़े तीन लाख लोगों की संख्या में आपको पता है पीवीयर स्टूड़ी के तीन चैनल चलते हैं अलग-अलग कैटेगरी के जिसमें से सबसे बड़े चैनल में 3.5 लाख के लग सब्सक्राइबर है मतलब इस्टूडेंट है एक परकार से अच्छी बात है आप लोगों का प्यार है सपोर्ट है चलिए इसका अंसर अगर कोई दे रहा है तो वह गलत दे रहा है इसका अंसर जितने लोगों क्यान ने दिया सब गलत दिया है मानबें सिंग ने चलिए और आनुपम का भी कलत तो बिल्कुल एकदम 110 पर संट गलत है जो कि नेहा मिस्रा का संधा बिल्कुल है इनका गलत है नेहा गौतम कभी गलत है अब बोलेंगे नहीं किसी का चलो आग इधर आओ इसका करेक्ट आंसर एक्स का स्कॉयर होगा लेकिन मैं बताऊंगा नहीं अभी क्यों होगा लाइश्ट में बताऊंगा पहले कुछ आओर बताने वाला हूं इधर देखिए गुड़न खंड दिकरा ना संख्या अभाज ये गुड़न खंड जिसे बोलते हैं प्राइम फैक्टर इसे सिर्फ फैक्टर बोलते हैं सिफ सिफ मतलब अगे बात करते हैं ध्यान दीजिएगा और देखते जाईएगा देखिए साथियों इसको मैं बताने के लिए भी बोल रहा था कि बताऊंगा बताऊंगा हमारी कोशिस है कि आपको 101% समझ में आना चाहिए अगर आपको नहीं आता तब भी आपको आना चाहिए अगर मैंने संख्या ले लिया 12 तो इनके जो फैक्टर है वो कुछ इधर दिखाऊंगा कुछ उधर एवाई चल जाए आर साही से चल नहीं रहा यह जैसे अगर मैंने लिखा 1 2 3 4 6 12 तो यह सभी क्या है इनके फैक्टर है देशी भासा में बोलें तो साधानत और साधानता है इनके गुड़न खंड है ओन फिकर लेकिन इधर जो लिखेंगे वा ऐसा नहीं होगा इधर देख जैसे मैं लिखा वण 2 3 है अब फॉर सिएग्णार न पर नहीं रीकिंगे पैट और क्या फिर आप कोओ गया और तो कूल नंबर लितने करेंगे हाँ में अररिय नंबर लितने करेंगे इधर 1,2 और 2 एक बार और रहेगा और यह 3 इनमें इनमें थोड़ा अंतर होता है इन फैक्टर को आपस में गुड़ा नहीं किया जाता है यह जो अभाज गुड़न खंड होते हैं उनका मल्टीपल करके उस नंबर को प्राप्त किया जा सकता है समझ में है ना अभाज यह का मतलब यह है कि देखो भाईया यह जो यह 4 है और 6 है और 12 है यह भाज यह गुड़न खंड है क्योंकि अभी भी यह किसी संख्या से कटेंगे समझ रहे ना यह सादू संख्या नहीं बने मौका मिलेगा यह भटक जाएंगे आए देखिए यह क्या होगे अभी यह विवाजित हो सकते हैं लेकिन यह नहीं होंगे ना दो किसी से कटेगा और दूफरी यहने संख्या से नहीं यह कटेगा नहीं यह कटेगा यही हम आपको बताना चाहते थे तो जब हम LCM लेते हैं ना उसमें हम यह वाला गुड़न खंड करते हैं अब आज यह गुड़न खंड करते हैं ठीक है पवन कुमार कैसे आप जानते हैं समझ नहीं आया इसके लिए रोज पढ़ना पड़ेगा यह भूल चूक से आ गयो ना इसलिए नहीं आ रहा है जैसे पंदरा है इसका देखिये क्या होगा वन थ्री फाइफ कि 15 कि यह बताईए आप लोग इसका अभाजी गुड़न खंड क्या होगा और डबल दो क्यूं है क्यूंकि हम quirki इसका इसका मल्ट्रिपल करकर यह प्राप्त करना है अब आज गुड़न खंड में हम क्या करते हैं उसका सब का ुड़ा करके हमें 12 लाना है यह कैसे होता अभी मैं वह हогँ बता देता हूं इसका थोड़ा dkl बता देता हूं आप ठीक है सबसे पहला जबाब आया है मनोज याद हो ठीक है मनोज बेरी गुड आईए ये दो दो तीन कैसे आया क्यों आया कुछ लोग पूछ रहें बताएंगे थोड़ा सबर रखिए वो भी बताऊंगा दो बार दो क्यों आया वो भी बताऊंगा ये पंदरा का क्या हो जाएगा वन थ्री और फाइब कुछ लोगों का सवाल है कि दो बार दो क्यों आया है ठीक है जो मैं बताना चाहता हूं वो समझीए देखिए अक्चुली क्या है उसको निकालने के लिए ऐसे भाग करते हैं सबसे पहले ने दो से भाग करेंगे तो आप से भागफल आयका करके देख लिजी है और फिर से से खाल जीरो आयगा सेसफल से कोई मतलब जीरो ही आना चाहिए तब हैं भां करेंगे दिए कि स्टिज्व hai तब वीन इसको फिर से निसे बाग करेंगे तो सेस्फ़ जीरो आएगा तीन भागफल हैं अब यह जिससे पूर ्य incidents कोई गुड़न खन्द हो गया ठीक है यह क्या होगे प्राइम फैक्तर होगे जो यह अपे मिलें जिल्टरौ है कि तो प्राइम फैक्तर ऐसे लीक्वाद का ध्यान रह यहां पर हम उसी नमबर से भाग करेंगे जिससे बाग करने पर ये संख्या पूरा पूरा कट जाए पूरता विभाजित हो जाए जिससे कोई संकोच रहेगा कि पूरता विभाजित नहीं होगी उससे भाग नहीं करेंगे ठीक है? समझ रहें कुछ की नहीं? समझ रहें न भैया? आईए एक और बताते हैं जैसे इधर साइड में देखिए इधर साइड में देखिए जैसे माल लेते हैं कि हमने लिखा आई यहाँ पर अठारा इनको हम क्या करेंगे अब किससे भाग करेंगे पहले ये बताइए सबसे पहले इसके लिए तो आपको छोटा छोटा बेसिक चीज़े आना चाहिए पहले आपको संख्या की पहचान होनी चाहिए कि ये संख्या है भी संख्या है भाज्य है अभाज्य है क्या है तो यह sum संख्या है अगर यह sum संख्या है तो क्या यह भाज्य है या भाज्य है तो यह sum भी है और भाज्य भी है यानि composite number है तो कोई भी अगर भाज्य संख्या है और sum भी है तो वो 2 से पक्का completely divide होती है यह आपको बेसिक मैत में सिखाया गया है हां दो से कंपलेटली डिवाइड होती है तो दो से भाग करेंगे तो सेजफ़ल जीरो आ जाएगा आप सबको पता है नौ बार जाएगा दोनों अठारा अब दूसरी संक्या को देख के पचानेंगे पहले उसकी सकल देखेंगे प्यार से चस्मा उतार है É ना मार काट करें वाले हैं दोख पाप वाले हैं सीधा साधा धार्मिक लोग हैं है ना हम लोग कहां ही देखते हैं मतलब किसी परकार का गड़बर नहीं होना चाहिए तो इनको देखेंगे तो क्या है यह समसंख्या नहीं है लेकिन माड़न जमाने लोग ऐसा नहीं देखते हैं यह सम संख्या नहीं है क्या यह भाज्य संख्या है यह भाज्य है लेकिन जब हमने देखा कि यह सम नहीं है तब उसी समय हम dc athletes कर लिए कि अगर 상व मैं नहीं है तो वो दो से नहीं कटे़ी है टोह हो मतलब completely दिवाइड नहीं होगे तो हम इसको दो से भाग करेंगे नहीं फिर किससे करेंगे तीन से करेंगे तो 3 से करेंगे तो 3 से करेंगे तो 3 से इसको भी अगर देखें तो यह भी तीने से भाग करने पर कम्पलिटली डिवाइड होगा वंसे फलाएगा यह चीजें ऐसे ही की जाती है अगर हम बात करें 18 का तो बहुत आठारा के जो यह फैक्टर होंगे इसमें जो वन है लाइस्ट में इसको भी कर सकते हो आप कोई फरक नहीं पढ़ता यह यह भी आ जाएगा इसमें भी एक बढ़ा सकते हो लेकिन इससे कोई मतलब होता नहीं एक लाइन बढ़ जाती है वन लिखने से कोई फरक नहीं पढ़ता है तो इनके जो यह फैक्टर इस तरह से बन जाएंगे हैं आइसे हैं यह हैं अब आज गुड़न खण समझ में आए न अफने आती वारी तुम पढ़ने आती हो कि सब का हाल चाल लेने आती हो अब बताओ भेनी का हाल है पढ़त लिखाती हाग नहीं यहीं करने आती इनको पढ़ने लिख अभी उस दिन पता नहीं क्या ऐसा कुछ हुआ था तो सौरी और यह बोल रही थी आज फिर हाल चाल लेने आ गई पढ़ लीजिए और यह हो गया नहीं तो आप लोग एक बताईए छोटा सा फोटी एट का बताईए इसका कितना आएगा फोटी एट के अभाज गुड़न खंड बताईए सभी बच्चे जल्दी से फटा फट बताईए देखिए हम सुरू क्या करने वाले थे हम लोग LCM HCF में चल रहे थे जो कि मैंने लगबख सुरू कर दिया है लेकिन खतम भी आज ही कर देंगे इस कलास में यह नहीं है कि अभी पान दिन नहीं चलेगा LCM HCF आज ही खतम हो जाएका सभी को समझ में आ रहा है कमेंट करके बताईए हां आ रहा समझ में कुछ लोग जो चुप चाप हमें देख लेते हैं न एको बार नहीं बोलते हैं न उनके लिए बड़ी बद्दुवा निकलती अरे कम से कम एक आध बार तो कमेंट कर दिया करो चलिए वान टू और क्या होगा भई फिर से टू होगा मल्टीपल लगाते जाओ क्यों क्योंकि दो से बाग करेंगे चौबिस आएगा फिर दो से करेंगे तो बारा आएगा फिर दो से करेंगे इसें चाहिए कि दो दूनाचा ढुमाँ कि पुछ Nossa कि समझ में आ रहा है एक बार दव से बाग करेंगे चौबिस आया दो से बाग करेंगी बारा आया दो से बाग करेंगे च्छिए आया लुद्विदुन चार दुन आठी दुन सोला और तीआण तालिस अ हो गया ना धीपकार अठर कि명 सी अनंद कि कहने हैं यह वैस Gust eighteen क्यों बनाई है इतना बड़ा सो इतना बड़ा लोगों का नाम है धंक से कंब से कम देखने में तो नाम आ गया तो लगता है तुम्हारे पूरे गाउंबर का नाम आ गया उसी में खींच खाज मिला कि ठीक है तो यह हो गया आप समझ गए हम बात कर रहे थे LCMHCF की आप यह सब समझ गये देखिए mathematics ना बहुत ही प्यारा सब्जेक्ट है एकदम वफादार है बिल्कुल कुत्ते जैसा वफादार समझ रहे हो ना अब को गई कुत्ता उत्तक बात कैसे आ गई क्योंकि सबसे ज्यादा वफादार कुत्ता ही होता है उसे आप एक रोटी भले नहीं दे रहे मार के भग है नहीं कि उसमें से हम लोग एक है मतलब आप वीवाम ही अकेले नहीं आए इधर देखिए कि क्या करने वाले थे लसीयम और एस्टीए पढ़ रहे थे इसमें दो विधी होता है आप दो विधी से कर सकते हैं एक है कि गुड़न खंड विधी और एक है भाग विधी ठीक है हम सिर्फ आपको यहां पर मैथड सिखा रहे हैं कि सिर्फ मैथड सिखा रहे हैं बाकी बड़े-बड़े कुईस्टन अभ्यास प्रसनवाली कलास में करवाएंगे अभी छोटे-छोटे देखर के आपको सिर्फ सिखा रहे हैं कि मज़ा आ गई ना चलिए तो अभी हम लोगों ने कुछ नंबर्स के LCM किये थे आपने देखा था किये थे ना अब हम क्या करेंगे HCF करेंगे क्या करेंगे HCF लेकिन HCF भी सायद बताया था लेकिन फिर भी देख लेंगे आईए कुछ नंबर ले लेते हैं जैसे 24 ले लिया और 48 ले लिया क्योंकि हमें सिखाना एक जो डीलेड वाले हैं बीटीसी फाइस समेस्टर की उनके में ऐसे ही आता छोटा-छोटा बड़ा हाई-फाई नहीं आएगा हाँ थोड़ा यह हो सकता है स्टोरी के रूप में कुश्चन दे दिया वालग बात है मतलब डारेक्ट कुश्चन नहीं पूछेगा ऐसे की LCM बताए दो तो कोई कहानी दे सकता है कि फलाने-फलाने खेल में इतने लोग सामिल है उसमें इतने लोग दोड़ रहे हैं इतनी ऐसे ऐसे हो रही तो वह चोटी-फिछोटी संक्या बताएं जिससे उनको पराजित किया जा सके ऐसे कुछ कि तो सबसे पहले हम बात करेंगे गुडणखंड बिदी से क्योंकि इसमें एक सटीक छोटे में कर लेंगे कि तो पहले इनके फैक्टर करते हैं सभी के और एक-एक के फैक्टर करने के बाद में फिर उनमें जो भी कॉमन होता उनको लिखा जाता है ठीक है समझ रहे हुगज आप लोग? आएओ चलो इधर देखे इनके फैक्टर कैसे करते हूं उन बता चुका हूँ दो दूना चार दूना आठ तरीक चोबिस दो दूना चार दूना आठ दूना सोला तियों आठ तालिस ये में बता चुका हूँ जो सभी में common है पहले उनको घेरते हैं ये ये भी common है अरे ये दो लिखाय थोड़ा गंदा हो गया वह अलग बात है ये भी LCM निकालना है तो 1-2 इस-जोड़े से लेंगे 1001 इसे लेंगे और एक दो 248 त्रिक 24 ये गलत हो रहा है के मुझे लग रहा है अच्छा एक टी बचा है हम लोग क्या कर रहा है LCM निकाल रहे हैं LCM निकाल रहे हैं तो जितने भी जोड़े बने थे उनको लिख लेंगे फिर जो छूटेगा एक यह बड़ा दयावान होता यह किसी को छोड़ता नहीं भाई तुम भी आजाओ जिनकी साधी भी आना हुई उनको भी बुला लेते हैं इ कि निकाल मल्टीपल करेंगे तो दो दूना चार दूना आठ तरिक चौबिस दूना 48 यह अंसर आएगा यह गुड़नखंड विदी से आपका LCM हो गया ठीक है इसी LCM को अब हम भाग विदी से करेंगे बगल में जिससे आपको अंतर समझ में आ जाए कुमार चुपचाप कलास देखिए बस ठीक है कमेंट मत करिए कलास देखिए आंसर बताइए जब मैं बziękuję तब बस इसमें से कितने लोग हैं जो इसको भाग विदी से कर लेंगे आए इधर देखिए छुटके में कर देते हैं भाग विदी से ऐसे हराभ हंद आते हैं से भाग विदी से करने के लिए आपको थोड़ा बहुत बेसिक जनकारी चाहिए ज्यादा हम इसको उस संख्या से काड़ते हैं पहले जिससे दोनों संख्या पूरी तरह से डिवाइड हो जाएं सबसे पहले देखते हैं कि यह सम है कि भाज्य है कि आप सबको पता यह दोनों संख्यास नहीं है यह दोनों भाज है तो दो से कड जाएंगी दोसे भाग करेंगे तो 12 आएगा इसको गजाल दो से उसमेद içDtei यहां बात थोड़ा सा समझने लाइक है अब ही तक एक गिंधी से भाग कर रहे थे और सब कर जा रहा था लेकिन अब ऐसा नहीं वहला है से भाग करेंगे तीन नहीं कटेगा तो हम भाग तो दो यह से करेंगे अभी भी तीन नहीं कटेगा तो इसको ऐसे लिख लेंगे पूरे इज्जत के साथ यह थोड़ा काला हो गया अलग बात है फिर तीन यह छे कट जाएगा दो से भाग करने पर तीन आएगा अब यह सभी देखो तीन तीन आ गया तीन से कर देंगे वन वन आ गया जितना यहां मिलता है इनका डारेक्ट गुड़ा कर लेते हैं यह अंसर हो जाता बागी कुछ ने करते हैं ठीक है जितना यहां पर मिलता है इन्ही का मल्टिपल कर लेते हैं इन्ही को क्या बोलते हैं बैए देखो चार बार एना यह चार बार दो दुनाचार दुनाट दुनासोला गोदानी यह फाइनल हो गया यानि भाग विदी से ल्सीम यह इतना होता है गुड़न खंड विदी साइध न फैलाना पड़ता है कि एके अप पुराने वाले के हैं कि नए वाले हैं कोई भाई अब लोग क्लास को लाइक करिए नहीं तो ऐसे मजा नहीं आती है और शेयर भी नहीं करते हैं बड़ी दुख की बात है यह भी कम से कम शेयर कर दिया करिए अपने दोस्तों और हमें ऐसे थोड़ा कम मज़ा आती है आगे बढ़ें तो यह हो गया अब आप लोग को बहुत जादा नहीं करवाने वाला इसमें अब हम HCF की बात करते हैं इसको तो फालतु मिटा दिया दोखा हो गया नहीं तुम्हें इसी में बता देता तो करना ना पड़ता फालतु कसे आई जाएगी आप लोग मुझे यह बताईए कि दोनों विधी में से कौन सी विधी अच्छी लगी गुडनखंड वाला अच्छा था या भाग विधी अच्छा था अगर गुडनखंड वाला अच्छा था तो आप लोग जी लिखके कमेंट करिए जी जी मतलो देशी भासा में गुड़नखंड और अगर भागविदी वाला अच्छा था तो बी लिखके कमेंट करिए लेकिन बी लिखना अभी भी नहीं लिखना चलिए देखिए तो यह हो गया गुड़नखंड और भागविदी हो गया LCM HCF ही बताना हमारा तात्य पर था चलो HCF बता देते हैं ए भाई तुम्हार जाया है से निकल लो जैसे नंबर ले लिया 125 और एक नंबर ले लिया 30 इनका हमें HCF करना है भाग विदी से भी करना है गुड़नखंड विदी से भी करना है गुड़नखंड विधी में वैसे ही करेंगे 125 लिखेंगे फिर 3 लिखेंगे इनके फैक्टर करेंगे 3 से काटेंगे नहीं कटेगा 5 से कटेगा यह अब गुड़नखंड कैसे करते हैं इसके लिए मैं 2-3 दिन चिला चिला के बताया हूं देखे हो जानते हो इनके गुड़नखंड करेंगे 2-3-6-35 इसमें एक चीज आसान है जो दोनों में कॉमन है सिर्फ वही लिखते हैं बाकि सब छोड़ देते हैं तो सिर्फ पांच इसमें से एक निकलेगा यह अंसर हो जाएगा बस बाकि जो कॉमन नहीं है सब जाओ हटाओ भगाओ यह सरकारी नोकरी हो गई है इसका हाई एस नंबर जाएगा उसी को मिलेगा आजकल तो इतनी लंबी धांदली होने लगी है न सरकार चाहती है कि तुम बेरोजगार रहो किसी की भी सरकार हो मैं किसी पार्टी की सपोर्ट या विरोध के बारे में नहीं बोल रहा हूं आ नहीं तो गरी आने लगो ट्रॉल करने लगो विरोजगार रहोगे सो दोसो रुपे देंगे नेताजी जाके धूप में पानी तालीप जाओगे कुर्सी खाली नहीं रहेगी हां अगर रोजगार धंदा रहेगा कुछ पढ़े लिखे रहोगे तो कहें जाओगे दूसर रुपए ले करके है ना जो आदमी हर दिन 24000 कमा रहा हूँ 200 रुपए लिजाएगा ही नहीं सरकार इसलिए देखो बरबाद करने पे लगी है कि 2019 में बैकंसी आई थी रेलवे की एंटी पीसी गुरूप डी का आप सब को पता है लाको फाम आये थे जानते होंगे आपके भी यार दोस्त जानने वाले डाले होंगे अभी एंटी पीसी का उन्होंने कुछ दिया रिजल्ट हो गयरा उसमें इतना गडबड करा है कि बात कर मारने काटने वाली वाते करते हैं क्योंकि हम लोग पहले धर्म पर विश्वास करते हैं अपनी जाती पर विश्वास करते हैं बाद में काम देखते हैं धर्म और जाती के नाम पर देश में वोट पड़ता है तो बात क्या हो रही थी आई उदर चलते हैं यह HCF था यह गुड़नखंड विदी था हो गया अब इधर भाग विदी से कैसे करते हैं नंबर था 125 और 30 इधर आजाईए भाग विदी में जो छोटी संख्या होती है उस संख्या से बड़ी संख्या को डारेक्ट भाग करा जाता है तो छोटी संख्या 30 है बड़ी संख्या एक सो पचीस है इसको इससे भाग करेंगे भाग करके देखिए इनका भाग तो आपको देखिए आप छोटके बच्चे हैं नहीं इसके लिए आपको जोड़ना घटाना गुड़ा भाग आना चाहिए तभी इसको कर पाएंगे अगर नहीं आता तो फिर गड़ बढ़े तीस से इसको भाग करेंगे कहो कि तीस का पाड़ा आता ही नहीं कौन मुझे ही आता है मुझे भी नहीं आता है गुड़ा करके बना लेते हैं पहले तीन का भाग ट्राई करते हैं बारा में तो तीन का भाग बारा में चार बार जा भालो है चार बार जाएगा 120 गटायेंगे पांच आएगा यहाँ पेगी समझना है जैसे हम लोग हैं हम लोग के पापा है मम्मी है न लेकिन आने वाली जनरेशन के लिए हम लोग मम्मी पापा बन जाएंगे न अभी नहीं बने वालक बात तो वो जो है वो क्या हो जाएंगे लड़के बच्चे हो जाएंगे और फिर अगली आने वाली जंदेशन के लिए जो हम लोग के लड़के बच्चे होंगे वो मम्मी पापा बन जाएंगे समझ रहो ना ऐसा होता जाता है ना कुछ समझ में आ रहा है वह ऐसे यहां होता है पहले यह भाजक होता है यह भाज़े होता है फिर सेसफल आ जाता है अब यह भाजक बन जाता है कौन यह भाजक बन जाता है है कि अ कि समझ रहे न अब यह बाजक बन जाता है और यह भाग फैल बन जाता है आप यह मत कै 講ति और पापा बच्चे बन जाते हैं अब बच्चा पापा बन जाता यह नहीं इस नंबर भाग्स बन जाताpowered वह उतार जब सेजपल जीरो आ जाता है उसी पर बंद कर दिया जाता है यह तो दो यह स्टप में खतम हो गया तो कौनो कई स्टप बंते हैं ऐसे तो जो लाश्ट में जिससे डिवाइड हुआ है जिस संख्याफे लाश्ट में डिवाइड हुआ वही आंसर होती है याद रहे यहां जो जाता इससे कोई मतलब नहीं है जो भाजक होता उससे मतलब होता है यह वैसे होता जैसे देखिए एससी की कई परिख्षाएं होती है से सीगेल आप लोग अगर देते होंगे कोई जानता होगा या फिर कोई परिख्षा देखिए उसमें कई स्ट्प होते हैं तो जो फाइनल पास करता है उसी को नंवकरी मिलती है बागी परिक्ष्ष्छ हम दो सब आज माल लेता है हां महा ज्यादा common हो तो अच्छा एक से ज्यादा common हो तो इनका सवाल है डॉली का ठीक है इसमें देखिए मैं बता देता हूं आइए इधर भी देख लेते हैं अगर एक से ज्यादा गिंती common हो तो ठीक है इसी में चिपकालो भाई थोड़ा सा बगल में मुझे लिखना न पड़े ज 1 something is Norway माहँ में लेते हैं 125 यहंं पे 150 हो गया अब तो बहुत सारा common हो जाएग अश्य कई 550 कि दो से भाग करेंगे पहले 75 आएगा अ टीन से भाग करेंगे 25 हैगाई कि और सभी जा रहा हूं ना दो से भाग करेंगे 75 आएगा तिन से बाग करेंगे 25 आएगा फिर पांच से करेंगे फिर पांच से करेंगे इनको ऐसे करते हैं गुडा कर लें तो वह संख्या आ जाए दो त्याइग छे पंचे थीस पंचे एक सोपचास ठीक है अब देखिए ये और पांच अब इसमें खॉछा पी आमोटा त्गड़ा तगड़ा अलग बात है इसमें तोडा जल्दी में यह तैड़ा मेड़ा हो गया क्विदिन का सजिखार है वह अख बात है यह इसमें भी कॉमन है इसमें भी क्यों यही सवाल था ना कौन पूछा था वही लेकिन इनका पूछा एक के ठी मिला मतलब दू ठीट हो गया ठीक है दो हो गया ना एक से अधिक भी हो सकता है कोई दिक्कत नहीं अब हचीएफ करेंगे तो जितने कॉमन थे इन दोनों में से भी एक लिखेंगे फाइनल में इसका 25 आएगा इसको ऐसे समझ लीजिए जैसे आज कल के नए जमाने की स्कूल में पारेंट्स मीटिंग होती है तो पारेंट्स अकसर प्रत्थम प्रत्मिकता तो माता-पीता को ही दी जाती है अगर किसी के माता-पीता कारण बस कहीं दूसरी जगा रहते हैं दूर रहते हैं या फिर बगवान को प्यारे हो गए तो फिर अलग बात है वैसे बगवान ना करें ऐसा किसी को तो माता-पीता में से एक ही जाता पैरेंट्स मीटिंग में जोड़े रहते ना दो किसी का निमंत्रन साधी पढ़ता अगर कोई बहु इसे क्या करते हैं कितने भी जोड़े बने हो इनके कितने भी जोड़े बने हो उनमें से एक के यहां लिखते हैं दोनों नहीं लिखते हैं ठीक है जैसे इसमें दो दो का जोड़ा बना था ना दो दो का इसमें से एक यहां लिखेंगे अगर यहां पर सूचिए अगर यह त तो यह तीन कभी एक जोड़ा बन जाता तो यहां पर एक तीन और हो जाता कि समझ रहे ना यह ऐसा कब होता जब यह मैं इसको एक कोईश्टन बना देता हूँ पचम 25 यह 75 एक और कोईश्टन बन जा रहा है यह लो यह 75 हो गया अब देखो यह अंसर बदल जाएगा अब अंसर बदल जाएगा अब इनके जोड़े कैसे बने यह तो ठीक है यह भी ठीक है सब ठीक है यह आप एक तीन और आ जाएगा यह अंसर हो जाएगा 75 समझ में आया ना सभी को की नहीं किसी को कोई डाउट है तो बताइए ठीक है किसी को कोई डाउट है 125 और 150 का LCM निकाल यह का है भाई इसमें कोई मुसीबत है खा नहीं ना तो ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं यह कौन कहता है कि कामे अभी किसमत टैंकरती है कौन कहता है कि कामे अभी किसमत टैंकरती है इरादों में अगर है दम तो मंजलें भी जुका करती हैं चलिए तो हम लोग LCM HCF पड़ रहे थे फैक्टर मल्टीपल न यही सब तो पड़े थे तो यह बता भाया 18 22 और 10 इनका LCM क्या होगा आज कुछ नया पड़ेंगे यही पुराना अला नहीं कुछ नया पड़ेंगे आज का जो टोपिक है इधर साइड में लिख देता हूं यहां से देखो आज का टोपिक है LCM of variable यानी चर पड़ों का LCM आज हम आपको सिखाएंगे जो की बिल्कुल थोड़ा सा अलग है हां थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का है जैसे अगर मैंने इसका LCM पूछा तो कुछ लोगोंने पटाक दे जबाब दे दिया लेकिन लेकिन तब लग जाती है जब मैं इसकी जगह पर आईसे खतरनाक रख देता हूं आईसे जैसे मैंने कहा कि भाई आओ यक्स स्क्वार और यक्स इसका LCM बताईए इन दोनों का LCM क्या होगा तो आप कहेंगे ये बगवान ये कौन सी मुसीबत है ये गिंती का LCM तो हम पढ़े थे दुछा दस बीस इसका तो गुरुजी बैसमान में पढ़ाये थे लेकिन आप कहो A, B, C, D का LCM तो ये तो नहीं पढ़े थे तो हम इसी क को आपको बढ़ाने वाले हैं हमारे साथ बने रहिएगा तो आप अच्छी जगह जूड़े हैं ताइम नहीं है तो फिर वागवान ही जाने आए आगे बढ़ें कृफना बहुत अच्छे अनूपा मौर्या बरी गुड जो कमेंट में जबाब दे रहा उसका नाम हम जरूर गारें तो यह इन benefit भोलोग कर लिजिए गा हम इनके बारे में बात करते हैं थोड़ा सा इनका सीन सबसे पहले हम करेंगे गुड़ंखलंड विदी से भाग विदी भी कर सकते हैं इसाथ हो पहला पधिक में है एक्स का स्कॉयर इस पे जितनी घात लगी है इसका मतलब ये उतनाबार multiple है ठीक है आईए अगर सामाने तोर पर बिना किसी rule की हम बात करें तो LCM वो नंबर होगी जो इन दोनों नंबर से completely divide हो जाए जैसे इसके समकच अगर हम तुलना करने के लिए आपको एक question दे दें कि जैसे 12 और 18 अगर इनका LCM पूछे तो क्या होगा मुझे लग रहा है कि यह थोड़ा कम सही है 12 अठारा नहीं बैट रहा है 24 इस पर कर लेजिए 24 भी तो में लग रहा है नहीं नहीं ठीक है 24 इनका LCM क्या होगा कि दिब्वय आराजपूत ठीक है और दिब्वय आते बारी बेरी गुट रंजीट आईए देखे साथियों इनका LCM के अगर बात करें तो LCM का मतलब वह बड़ी से बड़ी किंती जो इन दोनों संख्याओं से कड़ जाए दोनों से एक से नहीं दोनों से इस अगर इस नहीं आप जानते हो कि नहीं चोटे से चोटा गुड़ज जो इन दोनों से कड़ जाए इन दोनों से नहीं समझ रहे हो तो 12 से 12 तो कड़ जाएगा लेकिन 12 से 24 कहां कट जाएगा कड़ जाएगा बिल्कुल ठीक है आए बात करते हैं इधर देखिए तो यहां पर इन दोनों का LCM वह गिंती होगी जो इन दोनों से पूरी तरह कड़ जाए जैसे दूए और 4 का LCM क्या होता है चार हो कुछ लोग इनका LCM 12 बता रहे हैं उनके लिए थोड़ा बता देता हूं कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं 12 होगा बारा होगा अगर 12 से 12 में 12 में अगर हम भाग करें किस से इस 12 से तो भाया यह पूरा-पूरा कट जाए तो 12 कड़ गया ठीक है अच्छा है लेकिन जो LCM आया 12 आप लोग बोल रहे थे ना तो 12 में अगर हम दूसरी गिंती 24 से डिवाइड करें तब भी 0 आजा से सब्सक्राइब क्या इसमें यहां पर ऐसा संभव हो है क्या ऐसा संभव हो है नहीं न तो LCM वो नंबर है जो दी गई दोनों संख्याओं से पूरता डिवाइड हो जाए तो यहां पर यह 12 कहना गलत होगा अगर हम कहें 24 तो यह सही है रूल के अकार्डिंग भी करोगे तब भी ठीक है समझ में है तो रूल के अकार्डिंग ही चलना है तो वैसे यहां भी आएंगे इसमें भी कुल मिलाकी यह जान लीजिए अगर दोनों संख्याओं एक ही समझ रहे हो ना आप लोग क्यों भाई समझ रहे हो ना इधार आओ फिर इनका फैक्टर करेंगे फिलहाल अभी के लिए तो हम तो फैक्टर का मतलब जितनी घात है उतना बार यह है यह यक संकेला था विचारा इसकी साधी बिया हुई नहीं है हमारे जैसे रहे गए से पहले क्या करेंगे मल्टीपल बनाते हैं मतलब मल्टीपल तो कर लिये हैं इनके जोड़े बनाईगा पेर इसमें देखिए एक एक हैं इसमें फैली एक है कुछ लोग सोच रहे होंगे इसमें बड़ा लंबा खीच दे रहे ना थोड़ा फास्ट करें बोलो हाँ जल्दी जल्दी बताएं क्या करें अब लोग कि अगर हां तो बोलिए कि जल्दी जल्दी बताईए बहुत जल्दी जल्दी फटा फटार कर दीजिए बताईए इनका LCM बताईए कि जैसे चल रहा है वैसे ठीक है इस्क्रीन साट ले लिया करिए फटा फट उसका LCM बताईए चलिए नहीं सब नहीं बता रहे हैं एक है प्रियांसी सिंग हमें लगता यहीं बोल रहे हैं कि खुब फास्ट पढ़ाईए हावा में जाए फिर क्या कहेंगे समझ में नहीं आ रहा है अर्शिता सर्मा आईए इदर देखिए कोई कितना भी कहे और कहता ही रहे लेकिन मैं सुधरने वाला नहीं हूँ मैं अपने अनुसारी बताऊंगा इनका भी LCM आपको बताने है ठीक है इसमें तो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यह है सबसे पहले अगर LCM की बात करें तो हम गुड़नखंड विधी से लेके चलेंगे इनके पहले factor करेंगे factor करना आप सबको पता है 2 और 4 का अगर हम factor करने को कहें तो आप लोग कर लोगे लेकिन इनके साथ में जो यक्स लगा है उनका भी कर लेंगे ठीक है तो 2 को हम ऐसे ही रहने देंगे यक्स की घात 3 है यानि जितनी घाते है इसका मतलब यह कुड़ा किया गया होगा ठीक है अगर यक्स का घात 2 है तो इसका मतलब है कि यक्स गुड़े यक्स रहा होगा इसी तरह से अगर कहीं वाई में है वाई का घात 3 तो इसका मतलब है कि वाई गुड़ा वाई तीन बार रहा होगा यानि जितनी घात है इसका मतलब यह उतनी ही बार रहा होगा यह आप याद रखना ठीक है अगर कहीं जेड की घाद नौ है इसका मतलब यह जेड गुड़े जेड गुड़े जेड नौ बार रहा होगा लेकिन मैं नौ बार लिखूंगा नहीं अभी इतना पागल नहीं हूं ठीक है नेहा बर्मा ठीक है हरसिता बेरी गुड भाई आप लोग कलास को लाइक भी करते जाए ऐसे मज़ा नहीं आ रही हम अगर हम ना कहें तो फिर का ऐसे चलेगा ऐसे कलास को लाइक करते जाए और दोस्तों में सेयर करना मत भूलिए आधे पे जादा लोग लाइक नहीं करते हैं क्यूं भाई वजा क्या है यह समझ मैं लिख लीजिए तो इनके आंसर पर चलते हैं देखिए जिन लोगों को आ रहा है उनसे निवेदन है थोड़ा धर बनाए र इसमें क्या करेंगे भाई अगर हम फोर का फैक्टर करने को बोलें तो आप कहोगे कि चार को दो गुड़े दो लिख सकते हैं ठीक है मैंने लिख दिया कोई दिक्कत नहीं अब यक्स की पावर 5 को क्या करेंगे जितनी बार है यह घात उतनी बार हम यक्स को लिखेंगे इस आध को एक 2 इसमें विए ऐस मेवी che 1x इसमें भी चीखेंगे कोई दिककतनी है एक मुँत मेट इसमे वी एक इसमें है किस अग एerson वी क्या और कोई common की जो羅्य है फट सो लिए हाँ नहीं नहीं ना बैटरी लो गई है इसकी मुझे लग रहा है ठीक है मैं लगा लूँगा यू डॉन ट्वरी चलो नहीं है बेरी गुड बहुत अच्छे नहीं है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है चलो तो मैं इसका एंग फिलहाल के लिए आप लोग बताते चलिए निधी तीवारी ठीक है नहीं है तो जो दोनों में common है जैसे दो इसको मैंने लिख लिया x यहां पर एक बार दो बार तीन बार common है तो तीन बार तीन जोड़ा बना है तो हम तीन x यहां लिख लेंगे ठीक है फाइनल में सबका मुल्टीपल कर लेंगे 2x का पावर 3 यह क्या जाएगा अंसर क्यों नई गलत हो गया यह HCF करते तो सब्सक्राइब यह गलत हो गया यह HCM के लिए गलत है गलत क्यों है जो common था वो तो लिख लिए लेकिन यह कहता है सबका साथ सबका आगे नहीं बोलें जो बचे हुए हैं उनको भी इसमें लिख लिए जाता है इनका जोड़ा उड़ा नहीं बना है उनको भी लिख लेते हैं यह दोनों यक्स बचे थे इन दो पांच बार हो गई है तो नहीं दो यक्स गहात बापकote इसका जोगा है है मैंने नहीं संसर हो गई यह थो लोग गई इसको चोट गया और वाइस के मांते हैं इसको जोडा नहीं फालिए इतना बड़ा त्था मरत लेते चार नहीं है क्यों न 감사4 नहीं थे नहीं जादे मिलिस लीजिए अब सबका गुड़ा कर लोगे तो चार एक्स घात पांच आएगा इसका हम थोड़ा सा बैटरी चेंज करेंगे कोई भागना नहीं ठीक है हो सकता एक मिनिट के लिए आवाज नहीं आएगी तो बिल्कुल घबरना नहीं हां सांसे रोक के बैठे रहना क्योंकि लोग हो गया इटोमेटिक बंद हो जाएगा कब मुझे पाता नहीं चलेगा थोड़ा सा रूक जाना भाईयों और वहनों साथ कि अ कि कि ठीक है चाहिए हो गया कि बताईए एक बार कम सेख़ा हाथ तो उठादी जीए हां ठीक है चलो तो यह समझ में सभी को यह सकाल किया टू एक्स का क्यूब और फोर्ट्स का पावरफाइप इसका लसी हुआ हो गया फ्र एकष्क का पावरफाइब अब देखें एक्ष्छुलीन इनका लसी यम है ठोड़ा सा समझना यह का जो LCM आया है अगर मैं थोड़ा डीटियल में जाओं तो यह एक्स की पावर फाइप आया है यह क्यों आया है यह इसलिए आया है कि अगर हम इस LCM में याद रखना LCM में और HCM में होता से समझारोख जो HCM आता है उसे दी गई संख्याओं को डिबाइड किया जाता है में लेकिन LCM में ती गई संख्याओं द्वारा उसमें भाग किया जाता है यह अंतर होता है ठीक है क्योंकि यह multiple होता है जो LCM है वो फैक्टर होता है ठीक है गुडन खंड होता है तो अगर हम इनको 4x का पावर 5 को 4x का पावर 5 से डिवाइड करें तो क्या पूरी तरह डिवाइड है और यही कंडिशन हम दूसरे वाले नंबर के लिए फॉलो करेंगे क्योंकि दो नंबर थे अगर इनको हम दो एक्स का पावर 3 से डिवाइड करें तो क्या डिवाइड है नेहा मिस्रा योगेन सिंग अगर हां थोड़ा तसल्ली रखिए मुझे यह बताईए इसमें भागफल कितना आएगा इसमें भागफल कितना आएगा अगर भाग करेंगे तो बोलो कुछ लोग काफी चट पटा रहें लेकिन उत्तर नहीं बताते हैं वो ना उत्तर बताने टाइम ना नहीं मर जाती है अगर थड़ा पाईसे रहें कि जैसे बिछूड गए बहुत दिन से जल्दी जल्दी पढ़ा दीजिए बहुत देर लगा रहें आप तो बही मतलब आये या ना आये उनसे इससे नहीं मतलब है उनका ये मतलब है कि जल्दी-जल्दी जिनको जल्दी थी वो चले गए ठीकाया है जिनको जल्दी वो चले गए मैंने किसी ट्रक के पीछे पड़ा था और दूसरी बात आपको पता है रोड पे देखते हो जिन्को जल्दी होती ही ना ट्रक को रखके नीचे गूश जाते बगल से जाके फिर वो कहीं और पहुंच जाते हैं इंतजार करने वाली इंतजार करती ही रह जाती है लेकिन ऐसा ना हो किसी के साथ बगवान करें आप लोग जल्दी में ना रहें तो कुसल चलें आईए 9x का पावर 9 और 12 x का पावर 2 अगर हम इनका LCM पूछे तो क्या होगा बताइए नरेश जी बताइए बोलिये इनका LCM क्या होगा हाँ इसमें कुछ लोग बता रहें कि 2x का स्कॉयर आएगा सबसे पहला अगर इसमें हम जब आप देखें मैंने जब से पूछा था तो मनोज का आया था मनोज के बाद नेह मिस्रा का आया था और क्यूट फिजा खान ठीक है बिल्कुल सही इनोंने बताया पहले हम दो बार भाग ले जाएंगे तो चार को पूरी तरह से धरा साही कर देंगे फिर यक्स का पावर यह फाइप है गुड़ा करने पे घाते जुड़ जाती है यहां पर आल्रेडी तीन दिया गया है तो तीन में हम क्या जोड़ने की पांच हो जाए तो वह होता एक्स की घात दो तो इ फास्ट बोल रहा हूं और फास्ट बोल रहा हूं चलो है यह कितना हो गया 2x2 skirt न में 2x2 और अगर इस का घुड़ा इसमें कर दें 2x3 2x2極 में तो क्या भाध पला वो भाजा का बाच यह डिबीडेज नू जाएगा कि नहीं संगे दिबीडेज़ देंद इम जाएगा ना पांडे जी लाइब चलता है रोज कंफ्यूजन में आप लोग रहते हो नाम ना बोलो तो कहेंगे यह तो लाइब नहीं है बड़ी मुसीवत है यह यह कोई रोबोर्ट से थोड़ी बन जाती कलास मुझे आके जेलना पड़ता है कि आये चलिए कि इसमें मैंने अल्सीम पूछा था साइद इस कोश्चन का भी मैंने अंसर नहीं बताया यह दर भी कर देते हैं कि देखिए ट्वेल और थ्री का अल्सीम पहले मुझे बताव आप लोग पहले तो मैं रूल से चलता हूं इनको ऐसे ही लिख देंगे तीन एक्स छे अब ट्वेल का पहले फैक्टर करेंगे टू टू जब फॉर बार भाग करोगे भाई तो यह इसका फैक्टर होगे ट्रेल का थिरी वैसे ही रहेगा थिरी में कोई और मल्टिपल होगा ही नहीं अभी हमने सिर्फ और सिर्फ गिंती का फैक्टर किया बस फिर और सिर्फ गिंती का फैक्टर किया वाकी कुछ नहीं 36 का पावर 9 आगया इसका अंसर अनुपम मिस्रा तीक है अनुपम जी बेरी गुड आये इसमें यक्स का पावर 4 है तो हमें काम करते हैं यह 6 है अब को करना तो अलगे अलग पड़ेगा फिलाल चलिए फोर है तो इसको यक्स को फूर बार मल्टी पल करिए यह 6 है तो इसमें 6 बार करना याद रहे falls छे बार है अब जीतना बार है उतना बार कॉमन ले लिजिए बड़े प्यार से आप सबको पता है क्या होता है क्या इसमें कोई आइसा भी महापुरुस है जिसको कॉमन नहीं पता है कामन कुछ कहेंगे हिंदी में बताओ हिंदी इसकी और खतरनाक है ठीक ही हिंदी में कामन को उभयनिष्ट बोलते हैं अब तुम काओगे उभयनिष्ट यह कौन से पंची का नाम है तो वह कॉमन की हिंदी है आईए इसमें कॉमन लेते हैं उभयनिष्ट यह थ्री दोनों में है परजंट है तू दोनों में नहीं है तू दोनों में नहीं है इसमें आई नहीं है अब यक एक इसमें मिल गया, एक इसमें मिल गया, एक इसमें मिल गया, एक इसमें मिल गया, यह इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, क्या और कोई कॉमन है दोनों में, कुछ लोग कहेंगे जब जो कॉमन नहीं रहता उसको भी ले लिया जाता है, तो फिर आखिर कामन ओमन का लपड़ा काई लगाते हो इफ लिए लगाते हैं कि कोई नंबर को दो बार ना लिखा जाए दो बार का मतलब कि जो दोनों में डबल है उसको एक से अधिक बार ना लिखा जाए यह मतलब अब नहीं है ना तो हम लिखेंगे यहां LCM पहले जितने कॉमन है एक 3 एकस के चार जोड़े कॉमन है कितने जोड़े बने हैं चार तो जितने नंबर आप पेर है ना उतने ही एकस यहां पर हम लिखेंगे नंबर आप पेर 4 है तो हम 4 एकस यहां पर लिखेंगे ठीक है ओके अ कर लेंगे यह हो जाएगा अंसर उमीद है सभी समझ गया होंगी दिल से बोलना बिलकुल सामने से मैं हडता रहता हूं छुपता रहता हूं इसमें तीन का गुड़ा इसमें करोगे छे दूना बारा नंबर का हिसाब हो गया 12 यक्स की संख्या कितनी बार है भाईयों साथियों तीन एक चार दो छे बार है तो गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है तो 12 एक्स का पावर 6 आएगा अगर मैं इसका थोड़ा और पोष्ट मार्डम करूं विस्तार से तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं क्योंकि किसी भी variables की कोई घात न दिखने पर उस पर एक माना जाता है तो यह छे बार है तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं चार पांच छे मतलब छे बार यह जोड़ा गया है तो यह 12 एक पावर 6 बना है कि सभी को समझ में आया तो जल्दी से बोली है यास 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 आया समझ में हर कोई बोले का यस वंस का कोई डाउट है बहुत वाली क्लास पीवीर स्टेडी अपकी प्रीमियम सर्विस के साथ है उपलब्द है आप जाके अभी इंडॉल करिए पूछिए क्योंकि यहां पर हजार लोगों के जिंदगी का सवाल है मैं डाउट में आ जाऊंगा तो इन लोग की जिंदगी डाउट हो जाएगी आईए ठीक है यह हो गया लिखिए छापी फटा फट एक और इधर साइड में है इसका आंसर फट से आप लोग बताओ इसका आंसर बता आपको लाइक नहीं कर रहें बाबू ऐसा क्यों है जो नए साथी है वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें तुरंट देर ना करें फटाफट जल्दी करें कि अगर चलिए आप मैं आगे बात करता हूं उस कुईस्चन पर चलता हूं जिसका जबाब है ठीक है आईये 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 मुझे उमीद है कि आप लोग सभी कर लेंगे यह बता ये बतायए कि आप भिनियों का LCM बताया गया था कि नहीं LCM आप फ्रेक्ष efficiency बताया गया कि नहीं इसका इंसर सबसे पहले अनिल कुमार बर्मा जी ने बताया या अनिल कुमार बर्मा ठीक है बहुत अच्छे अनिल जी नरेह जी बिलकुल अच्छा पांडे जी बोल रहे हैं कि हम हैंड सम लग रहे हैं बहुत अच्छी बात है अप लोग अमी को देखो कलास का है देख रहे हो हम बढ़ियां से आ क्या बोले इनको अब आगे बोलेंगे तब भी गड़ बढ़ है जाने तो चल यह ठीक है अच्छी बात है थैंक्यू आपको बहुत बहुत लेकिन यह तारीफ लड़कियों को पसंद आती है सायद लड़कों को कमी आती होगी मतलब विसेस रूप से सुन दरता वाली देखो तारीफ के चक्कर में मेरा गलबड हो गया तो भाई यह मत करना यह हो गया 9x का पावर यह 9 और यह 12x का पावर स्कॉयर मतलब स्कॉयर इसका अंसर कितना आएगा कोई बटा रहा है कि 12x कोई बटा रहा 36 देखिए actually आप थोड़ा सा बुद्धी लगाई है इसको तो छोड़ दीजिए कुश्चान अंसर क्या है यह 12 है और यह 9 है न इनका LCM वो संख्या होगी जो इन दोनों से पूरी तरह कट जाए इन दोनों से पूरी तरह कट जाए वह इसका LCM होगी तो भैया हो अगर 9 ले लो तो 12 12 पर नहीं कटेगी 9 अगर 9 LCM ले लोगे तो अगर 12 ले लोगे तो 12 9 से नहीं कटेगा दोनों से कटना चाहिए ठीक है तो कितना हो जाएगा 37 आएगा ना ठीक है लेकिन अब रूल पर चलते हैं पहले हम 9 का फैक्टर करेंगे 3 इंटू 3 यक्स का पावर 9 है साथियों यहाँ पर हम एक जुगार करेंगे वो का पता है आएए मैं बताता हूँ इनका हमें LCM लेना है तो हम देखें अगले वाले में जो है कैसे है यक्स का स्कॉयर है न इनको भी हम यक्स का स्कॉयर के पद में तोड़ेंगे यह गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती हैं आप सबको पता है तो हमने इनको यक्स का स्कॉयर के पद में किया भाईया यह 9 है टोटल हमने 4 लिख लिख लिया है अब बाकी बचे हुए 5 एकठे लिख तो कोई फरक नहीं पड़ता है चाहें तो हम यक्स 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 डीटियल में लिखें लेकिन 10-20 बार लिखेंगे तो बड़ा लंबा खिच जाएगा ठीक है अब इसे कपासिया ठीक है कमेंट आ रहा है इसलिए माने क्या किया इनको थोड़े टुकड़े टुकड़े में रख दिया बस अब यह कितना हो जाएंगे दो से इनका दो क्या फैक्टर दो से करेंगे पहले तो दो तुना चार तीयां बारा यक्स काई स्क्वाइर ऐसे ही रहने देंगी अब कि हमने थोड़ा साइट कट करने की कोशिज किया है ऐसे भी कर सकते हो इनका एक जोड़ा बन रहा है अब दो का तो कोई है नहीं इनका देखो यह सीधा फिदा बन गया इफ लिए मैंने इसको दो के पद में तोड़ा था जोड़ा एक तीन का बना है जोड़ा एक यक्स का इसकोाई कर बना है गाए बाई देखा इधर देखा बहिए इसका और में नहीं इसका हय को thể बत्ती लेके देखो तब नहीं मिल रहा नहीं है यानि जिनका जिनका था उनका मैंने लिख लिया अब जिनका नहीं है आखिर इनके अंदर भी तो आत्मा है ना उनको भी छोड़ेंगे नहीं आईए इनका जोड़ा नहीं था इनको मैंने लिख लिया इनका भी नहीं था इनक भी कि अग्यां कि सबका मल्टीपल कर लीजिए तीन तरिक का नौ दूना अठारा दूना चछतिस कि इतना हो जाएगा 36 इनका गुड़ा करेंगे तो दो दो चार और यह पांच नौ गुड़ा करने पर घाते जुड जाती है यक्स कपावाद नाइन ठीक है समझ में आया पता नहीं यह डियलेड वालों में है भी कि नहीं है एक मिनेट रुकना मैं थोड़ा सा सिलेबस में देखता हूं वैसे है घबराना नहीं कि फालतुए पढ़ा दिये है पूरी रात खराब कर दिये ऐसे ही नहीं रात वाला मज़ा कलास में आता है अगर आप दिल से लो तब समझ रहो ना कोई और दूसरा मज़ा का अगर दिल में ख्याल चल रहा है तो वो नहीं आएगा फिलाल उतना ले लेकिन थोड़ा बहुत आये गई आई यह हम देखते हैं पहले पहुंचे कहां तक है कुछ चीजें बाद में पढ़नी थी जिने मैंने पहले पढ़ा दिया है तो थोड़ा हाजमोला और रखा के हाजम कर लेना अगर गड़बड़ करेगा तो कि यह कि अन्य पार कि यह से लंब लंबे नियम थे इतना बड़ा नहीं था यह नहीं आपके दिये लेट मैंने पढ़ा दिया ठीक है यह गरबड़ नहीं है फिलाल जो पढ़ाया हूं लेकिन इतना हाड कुईस्टन आपके बीटीषी डियलेट के पतहम समय्ष्टर में नह ना चाहिए है फिलाहाल पल्टी कर देना अगर तुम्हें लगे कगल बढ़ है तो पल्टी करके पानी पी लेना अजम नहीं होगा चलो कि इतना बड़ा कुशन नहीं है कि अखिले से आदो यह कौन है भाई यह काय को हाइड कर रहा है हाँ कि दिमाग में गुजारा जिंदगी भर के लिए हमारी भी तो यही कोशिस है ठीक है तो आपके सिलेबस में जो है उसमें चलते हैं लौट आते हैं क्योंकि हम लोग बहुत आगे निकल चुके थे कि अबर हो गया था आईए अब आपके सिलेबस में क्या है मैं वोद बताता हूं कि आपके सिलेबस में बिल्कुल चटपटा चटपटा सा है बस देखिए क्या है लिखिए बारा नो और पचीस यह सिलेबस वाला है इसको पढ़ाता हूं तो मुझे खुद नहीं मजा आता ये इनका LCM बता ये एकदम बच्चों वाला है अब बताईए बच्चों वाले से बच्चों वाला कोईशन पूछेंगे तो फिर कहां अच्छा लगेगा कादिर खान प्रीमियम बेसिक मैथ कोर्स करना है तो PBR स्टड़ी एप में जाईए गुज जाईए एक बात और बताते हैं PVR स्टड़ी का जो प्रीमियम कोर्स है इस समय उसमें 50% डिसकाउंट चल रहा है 26 जनवरी के मौके पर आप चाहें तो PVR स्टड़ी एप डाउनलोड करके इंडॉल कर सकते हैं बच्चों की लिमिट है उसमें अगर आप चाहते हैं तो आप कल दिन मे जरूर कर लें दिन भर में नहीं तो पूरा हो जाएंगे केवल 500 बच्चों की सीट है बस 500 जिसमें से 420 बच्चे सूबा तक हो चुके थे मैंने एक बार देखा था ठीक है उसके बाद तो मुझे कोई अपडेट नहीं आई आईए इसका अंसर तो आप लोग चुटकियों में बता देंगे कितना आएगा यह सब छोड़के हम आगे बढ़ते हैं आप सबको मालूम है मैंने LCM पढ़ाया है अब LCM का टॉपिक होता है खतम आप लोग बोरिंग महसूस करने लगते हैं बै वही माट ढकेले पढ़ा है चलो छोड़ो इसको अटा कुछ कुछ कुष्चन दे देते हैं आप लोग इन्हें घर से कर लीजिएगा ठीक है घर से कर लीजिएगा कि कुष्चन और लिख लीजिए कि 105-105-105-105-105-105 कि इनका HCF लिख लीजिए इनको अब भ्यास प्रस्ने कुछ लोग कहते हैं कि कहां से करें तो करने को तो तुम कहीं भी कर सकते हो लेकिन अच्छी जगा करना चाहिए समझे रहे हो लिखो जल्दी फटा फट मतलब इनको कुईश्चन को लिखो जल्दी जल्दी से हो गया ना कि आगे हैं इती साथ हो नबे हो है एन्ट सीएफ और का लिखी लिखेक प्रफट लिख लिखें लिघ्री ज्याइए उसके बाद इसमें एक है इसमें भाज ज्राव भाज वाला भी पढ़ाना पढ़ेगा विभाजता नियम पढ़ाना पढ़ेगा आई ठीक है सिल्पा के सरवानी अच्छा है कि 985 एक सो असी और 320 यह 320 है अगर सुनाई पढ़ रहा है तो बाकी इसमें ज्यादा दिया तो है नहीं हाँ यह बताईए भिन्नों का ल्सी एंपढ़े हो कि नहीं आप सभी ल्सी आप फ्रेक्षन जैसे 15 बटा साथ और तीन बटा पांच का ल्सी एम अगर नहीं पढ़े हैं तो सभी नो लिख लिख के कमेंट कर यह यन ओ यन ओ नो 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 पूरे कमेंट बाक्स में दूआ दूआ हो जाना चाहिए तब बताएंगे यह यूपी वाले क्या नाम है इनका बहुत यह चार भी गहा में नाम लिखे हैं माहिरा पंडित इनको बलाक कर दिये जाएगा यह तो अपना नाम थोड़ा स्वच्छ सुन्दर बना के आईए नाम बनान कि देखिए नो की जगा पे ज्यादा तरिया सा रहा है यह वही लोग हैं कौन से पता है जब ट्रैफिक में जाम लगा होता है एक साइड की लेन चलती रहती है दूसरे साइड की जाम रहती है ना तो यह जिदर चलती रहती उधर जाक खड़े हो जाते मूँ पहिला के कभी अगर दो लेन में कार की लाइन लगी जाम लगा है तो बाइक वाला आता है दूसरी साइड में और जाने देगा यह मारे देश में मुर्कों की अधिकता के कारण ऐसा होता है अगर इसमें से भी कोई है वो सुन रहा है तो आशा ना करें ठीक है थोड़ा सबर रखें उसी में से इसमें से कुछ लोग इस तरह से आ रहे हैं नहीं किसी को बुरा न लगे मैं कुछ बताने के लिए ऐसा बोला था कुछ सिखाने के लिए बुरा नहीं मानियेगा आईए हाँ कुछ लोग करें कि ये नहीं आता तो मैं बता देता हूं ठीक है इसको थोड़ा से चलिए बताई देता हूं आईए मैं बताता हूं जैसे अगर 3 बटा 7 लिखा है न और 2 बटा 9 लिखा है इनका करना है LCM तो इसमें एक सुत्र होता है वो क्या होता है पहले यह देखना है कि निकालना क्या है ऐसे लाइन खीचते हैं अंसों का और हरों का लिखते हैं ठीक है अगर यहां LCM निकालना है तो आप उपर LCM लिखेंगे नीचे HCF लिखेंगे यानि कुल मिला के इसको करने के लिए आपको LCM HCF दोनों आना चाहिए दोनों आना चाहिए तो इसका फाइनल आंसर कोई बताएगा मुझे अस्वनी कुमार बताइए देखिये अनसों का LCM इसमें अंस है 3 इसमें 2 है तो 3 और 2 का LCM थोड़ा बिस्तार में मैं लिख रहा हूँ क्योंकि हमारी कोशी सबको समझ में आए हरों का HCF तो 7 और 9 इनका क्या करना HCF करना है तो भईये LCM करना आप सबको पता है अगर वो संख्याएं आपस में अभाज जहें उनके कोई परकार के common factor नहीं है तो सिर्फ उनका गुड़ा कर लेने पर ही क्या हो जाता है कि लसी आजाता है इनका गुड़ा करने पिछे आएगा अगर इनके हैच सीफ की बात करें तो इनमें भी कोई common factor नहीं होगा तो इनका है हाद है तो इनका गुड़ा कर लिया जाता है और अगर हमें हैं कोई common नहीं है तो हमें साथ यह वनात है कि पिजा खान तिरसाठ आ रहा है अच्छज वह यह जो लोग तिरसाठ बटा रहे हैं यह एक आएसी संख्या चाहिए में जिससे भाग करें तो यह दोनों कट जाएं तो यह बताओ तिर्फट फे कहीं यह संभव है जो लोग 63 बता रहें अरे गधों 63 से क्या सेबन कंपलिटली डिवाइड है 63 से क्या नाइन कंपलिटली डिवाइड है एक सी अब का मतलब होता है फैक्टार गुडण खंड ठीक है तो यह समझ गए यह वही लोग हैं जो अब यास यास बोल रहे थे दात निकाल के हैं वही लोग हैं कर बढ़ा रहे हैं आई यह इदर देखि कि इंसान जिन्दगी भार कुछ नगुछ शीक्ता है कि जिस दिन आपकी दा चलाने के पहले हम आपका यह इसलिए कोई भी जानता है वो हमेसा सीखता है अगर हमेसा सीखता है तभी वो आगे बढ़ता है बेतर से बेतर करता है कोई कितना भी विद्वान हो हर समय सीखता है हो गया यह एक बताईए 9 बटा 12 और 13 बटा 15 इनका बताईए LCM चलिए कोशिस करिए भाई रुख जाईए आप ही आप परिथान मत रहिए चलिए डन हाँ नहीं बोला था यस अच्छा ठीक है देखिए बुरा नहीं मानिये भाई सौरी सौरी अब आप लोगों से सौरी बोल रहे हैं और क्या बोलें चलिए आगे बढ़ें कुछ लोग तो नराज जाते हैं मतलग आदा मिनट में मनाना भी पड़ता है इंगे आर्यन को भाया इनको इंस्टा आइडी दे दो इनकी जिन्दगी उसी में है इनको इंस्टा आइडी दे दो इनकी जिन्दगी बस उतने महीं है उसके आगे इनकी जिन्दगी का कोई उद्देफ नहीं बचा है इसमें भी ऐसे ही करेंगे अन्सों का LCM यानि 9 और 13 का LCM यहाँ पर आजाईए थोड़ा सा समझ लीजिए 9 और 13 में कोई भी common factor नहीं है और अगर ऐसा होता है तो इनका multiple हमेशा इनका LCM होता है तेरा नमईया कितना होता है 13, 9, 1, 1, 7 तो इनका LCM के लिए गुड़ा हो जाएगा 117 इनका HCF निकलेगा कि इनका HCF निकलेगा क्योंकि वो common number जो दोनों को completely divide कर सके वो 3 होगी क्या होगा 3 होगा है ना तो यह 3 हो जाएगा अब यह आपस में कट जाएं वह अलग बात है यह कट पिट जाएंगे हल हो जाएंगे ना तीन तरीक करनों तीन नों 27 यह कट जाएगा सरल हो जाएगा एक्चुली यह यहां पर सरल कर लेना था हम लोगोंने थोड़ा सा उल्टा किया है फिलहाल अंसर गलत नहीं है थाटीन आइगा यह भी सही है लेकिन इनको हमें ऊपर ही सरल कर लेना था ठीक है ऊपर कैसे कर लेना था यह वह भी बता देता हूं देखिए हमारी कोशी से हर किसी को समझ में आए इसलिए मुझे लगता है कि मैं बहुत धीरे धीरे बताता हूं मतलब चीजों को जल्दी जल्दी में खातम नहीं करता हूं बिना पूरा इक्स्प्लेइन की इनको आप ऐसे कर सकते थे तीन तरीक का नो तीन चोक बारा यह रियल का एवाई उल्टा ना हो यार जिन्दगी वाइसे वी उल्टा चल रही है तो भी उल्टा हो जा रहे ह कि ऊपर थ्री आया था यह तो यह तो कटेगा नहीं यह पांच लिखाओं तोड़ा लकवा मार गया तेड़ा हो गया वह लगपात है कुछ मजा वजा आ रही कि ऐसे ही अ कुछ गर्मा गर्म बात करें चटपटी सीखा कुछ लोग कभी-कभी कहते हैं बड़ी मजा नहीं आ जा वाले जाके देखो ना आये इनका आप सीधा सीधा गुड़ा कर लीजिए और तालिस आएगा यह अब तो इसका अंसर बदल जाएगा का कि अब तो फिर गड़बर था वह इसका मतलब क्यूं तिन तरिक करनो तिन चोक बारा हाँ वो जो इसके पहले हम लोगों ने किया था इसका मतलब वो सही नहीं था कोई ऐसी गिंती बताइए जो इन दोनों को completely divide कर सके इन दोनों को completely divide करने मला सिर्फ वो नहीं हो सकता है तो यह इसका रियल में अंसर है 39 वो गलत था जो इसके पहले किया गया था क्योंकि हम लोगों ने पहले इसको सरल नहीं किया था थिक है इसको पहले सरल कर लेना जरूरी है मतलब जितना यह चोटे चोटे टुकड़े में हो सके उतना पहले काट लीजिए तब आप LCM के सेक्षन में आईए यह इसका अंसर है इसके पहले जो अभी अभी किया था वो गलत था क्योंकि इसको हम लोगों ने सरली करन नहीं किया था समझ में आया सभी को चापिए फटापट चापिए और आप लोग कलास को लाइक सेर नहीं करते हैं यह दिल में बड़ी तकलीफ होती अंदर से समझ रहो ना मेरी वाली विकायती मत प्लाया करो यह लोग सुनते नहीं आपकी एक भी लेकिन मैं क्या करूं उसकी बात कभी दर किनार करके मैं आपको पढ़ाता हूं लड़ाई जगड़ा जहल लेता हूं थोड़ा बहुत चलिए लेकिन आप लोग ऐसे हैं कि सुनते हैं कम से कम कलास को सेयर तो कर दिया करिए आई यह इतना हो गया यह मिटाने वाला थोड़ा एक गड़बड़ है ना आज इसी में मुझे लग रहा टाइम बीच जाएगा क्या करूं अब आगे और इनका LCM बताइए कितना आएगा इनका कितना आएगा अच्छा वही आया था ठीक ठीक एसा ही था मुझे त्यान नहीं था जो भी होगा आंसर एक चीज़ याद रहे mathematics में कोई भी रूल लगा रहे हो कुछ मात्र नाम मात्र के सवालों चोड़ दिया जाए तो लगभग किसी भी रूल से करोगे तो सारे सवाल में अंसर एक आता है अंसर एक है आता चाह जैसे भी करोगे लेकिन पर्मिय संख्या के बीच पर्मिय संख्या निकालना जो कि अभी तक मुझे याद है हाली में उसमें ऐसा नहीं होता है उसमें अलग-अलग हो सकता है मंदीब डीटी चलो ठीक है इतना हो गया डन आईए बात करते हैं यह 35 और 1717 इन में आपस में कोई कामन मल्टीपल नहीं है अच्छा एक बाद बताओ आप लोग एक बाद बताओ तुम ओई यादों में मरने वाली बात नहीं पूचंगा मैं ride एक बात बताओ कि सहाभाद ये आता है संख्या की नहीं हम कि सहाभाद ये संख्या आप लोग जानते हैं वही साथ जीएंगे साथ मरेंगे वाले हैं लोग ना हम सुधरेंगे ना तुम्हें सुधरने देंगी बताएए इनमें कोई दो नंबर को प्राइम नंबर को प्राइम नंबर एक रुख जा बैटरी इसकी डिश्चार्ज हो गई थोड़ा सा रुख जाना एक मिनट भाई थोड़ा सा रुख जाना यह चारजर यहां पाता के रखता है इन लोगों ने मैं क्या करूं इनको चलिए ठीक है ओके हाँ तो मैंने कुछ पूछा था इन लोगों ने बक्का ही नहीं सा अभाज संख्या मैंने पूछा था सा अभाज संख्या बता बहिता दो बाबू बता दो रजस बतर कितना हो गा ह horrific आरग्राज आप ही माहिरा है अच्छी बात है कि आउब हैं है क्बने के लिए हमनका है च्छान से यह रियल का नंबर आ गया इनका LCM कर लिजिए जो कि आपस में कुछ कॉमन नहीं है तो मल्टीपल हो जाएगा इनका भी वन आएगा ठीक है हाँ रंजीत कुमार सपनर अठोर बिल्कुल बेरी गुट बेरी गुट ऐसी संख्यां जिनमें कोई कामन फैक्टर ना हो जैसे दो तीन और पांच हो गया दो और साथ हो गया एक चीज़ा और साह अभाज्य का मतलब इसमें भाज्य अभाज्य से कोई मतलब नहीं होता है यह स को परजन टाइम के महाल के अगार्टिंग पढ़ाया था जिससे आपको समझ में आए ठीक है मैंने कुछ इदर का उदर नहीं किया था लेकिन जो देख रहें सुन रहें देश में मीडिया वाले जैसे लोगों के दिमाग में नफरत भर रहें गुसेड गुसेड के उसके अ पराइम नंबर नहीं हो सकते है यहीं कि इसले नहीं हो सकते कविक्ध में कामनवंगार मी इतीम से काटो लोगर 20 यह कं ऑर चार अगया यह अगर होती यह तुमों कि आम पराइम नंबर नहीं हो से ज sätt कि लेकिन से वहृक् sap कि यह सनिर अश है इस संख्या सू भी है भाज्य भी है लेकिन इन दोनों से कंपेर करते हैं मतलब कोई ऐसा भी गुड़नखन नहीं होना चाहिए यह जो दोनों में कमनों बस राधा देवी हरसिता सर्मा नेहा मिस्रा मनवेंद्र सिंग ठीक है बेरी गुड अच्छाइक और बताइए क्या तीन और चार यह सहाभाज यह हैं अगर हैं तो सभी ए लिखके कमेंट करेंगे ए फार एपल और नहीं है तो भी लिखतेंगे भी फार वाल या बेलन या बहु और बरतन और बहुत सार चीज़ होता बी से बीबी भी होती एक आईए हो गया इतना अब इदर साइड में आ ठीक है आखिले श्रीवास्तो अनुपा महुर्या बेरी गुड भाज्य संख्या इस फटाफट आईए चलिया आगे बढ़ते हैं इक है डांटवरी बहुत अच्छे साथी हमारे बहुत अच्छे बेरी गुड मेहनत कर रहे हैं आप लोग राधा देवी नरेस डाली सिल्प और जो P के अलामा C लिख रहा है वो C से है C से क्या आईए बात करते हैं जाने दीजिए देखे साथियों यह मुख्य रूप से कैसे पहचानते हैं हम आपको पूरा डीटियल एक्स्पिलन करके बताएंगे जैसे मैंने आपको फैक्टर पढ़ा दिया है इसके फैक्टर 1 हो होंगे और फोर होंगे है ना यहीं तो होगा किसी की दिल में कोई और बात आ रही तो बता दीजिए कि नहीं इतने तो नहीं होगा और भी होगा इतने होगा न अगर मैं बात करूं इसके फैक्टर के तो कितने हैं भाईया वन होगा और टू होगा अगर मैं बात करूं इसका फैक्टर तो वन होगा और थ्री होगा फैक्टर का मतलब गुडणखंड गुडणखंड आप जानते हैं न अमिद सिंग पढ़ लीजिए बच्चा पढ़ लीजिए बाबु भाईया रजा पढ़ लीजिए काम अच्छा करेंगे तो नाम होता है आईए यह सभी क्या इनके फैक्टर हैं यहां पर आपको कुछ दिख रहा होगा कुछ का अब इस सब कुछ दिखेगा जो चाहते हो वह दिखेगा बस देखते तो रहो इनके यह क्या है फैक्टर है गुडंखंड है अब पिछली कलास में मैंने गुडंखंड बता दिया गुडंखंड क्या होते हैं जल्दी जल्दी पढ़ाते हैं टाइम बेस्ट बिल्कुल नहीं करना कमेंट नहीं पड़ेंगे कसम खा लेते कौन-कौन समझ गया मेरी बात अरे आप लोग बहुत बड़े खिलाड़ी उजान जाते हैं तो वह संख्या जिसके दो से अधिक फैक्टर ना हो और वह फैक्टर दो कैसे हो एक तो वह खुदी हो एक तो वह संख्या खुदी ही हो और एक वन हो बस ऐसी संख्या क्या होती है यह भाज्य नहीं होती है भाज्य नहीं होती मतलब अभाज्य होती है ठीक है यह क्या होती है अभाज्य होती है बाकी सभी संख्याएं क्या होती है भाज्य होती है बताई ये समझ में आया आया समझ में यानि वो संख्या जिसके एक के और खुद के अलामा कोई दूसरा फैक्टर ना हो वो अबाज्य संख्या कालाती है मतलब एक ऐसा इंसान जो खुद है उसकी महरा रू है बस लड़का बच्चा नहीं है अब कुछ लोग को तो कुछ और समझ में आ गया होगा लेकिन जिसके दो चार चिल्लू मिल्लू भी है वो क्या है वो भाज्य है अब आज्य नहीं है समझ गए तो ये क्या है ये भाज्य ह ये भी भाज्य है बाकी वो दोनों अबाज्य है अभी को समझ में आया आया समझ में यानि वो संख्या जिसके एक और खुद वो संख्या जो संख्या रहे उसको दोनों को छोड़ दिया जाए तो कोई और फैक्टर ना वो अबाज्य होती है बाकी सभी संख्या है बाज्य ह हैं लेकिन इसके लिए आपको थोड़ा बहुत चीजे मालूम होनी चाहिए पहाड़ा बाड़ा आना चाहिए काटना पीटना आना चाहिए आईए बताईए सबसे पहले सुपरफास्ट तरीके से आप लोग बताएंगे बहुत ही स्पीड में यह मैंने नंबर लिखा है 17 33 और 43 इनमें कौन सी संक्या अभाज्य है एक बार कोशिस कर लीजिए तोनी देवी अनामिका कुमारी आपको नहीं आया आएगा बुद्धी पानी डाल दिए ठंडा ठंडा खोपड़ी पर आने लगेगा हर सिता सर्मा बेरी गुड बहुत अच्छे डॉली सतीस सोनी मनीस नेहा ठीक है आये बेरी गुड बहुत अच्छे बहाँ हो चचा हो का ये यह बाज्य है का सब लोग इसको तो बता रहे हो इनको काय छोड़ अधिवारी जी ने बताया उसको बहुत अच्छे बरे गुट की फिजा खान का सही है क्योंकि इन्होंने दोनों नंबर को देखा भई सब का लेकर चलना है यह दोनों क्या है अब आधाज है जिए यह दोनों आभाज है इस इस समझ में आया ना तीवारी जी ट्रेट के लि लीजिए बेसिक बिल्कुल जीरो लेबल से ठीक है तो आप यह टॉपिक खतम करें हटाएं समझ गये खतम करें ना अच्छा जो लोग समझ गये हैं वो थोड़ा सा दिमाग का परियोग कर लें जैसे करत करता अभ्यास से जर्णमत अवोत सुजान और अफरी आवज्जात स सिलपर परत निसान इस बताइए नब्बे और सौ नब्बे और सौ के बीच कौन-कौन सी संख्याएं हैं जो अभाज्य हैं नब्बे और सौ के बीच में कौन-कौन सी संख्याएं हैं जो अभाज्य हैं फटा-फट बताइए जल्दी बताइए चलिए आप लोग भाज्य औ और अभाज्य समझ गयों, देखिए एक चीज समझ लेना, यहां अभाज्य और सम संख्या में कोई संबंद नहीं है, सम बिसम अलग चीज है, भाज्य अभाज्य अलग है, सबसे पहला जबाब आया है, उनका नाम है सतीस, सतीस ने पूरा अंसर नहीं दिया है, पूरा अंसर अस्वनी कुमार जी ने दिया है, इन्होंने गलत भी बताया है, अस्वनी जी, 91 जो है वो अभाज्य नहीं है, 91 प्राइम नंबर नहीं है, क्योंकि 91 के बहुत सारे लड़के बच्चे हैं, छुपे हुए हैं, वो जो कि आप लोगों के नजर में नहीं आ रहे हैं, कुछ ल वो अभाज्य नहीं है, क्योंकि 91 थिरीफे डिवाइड होती है, नहीं, सेबन से होती है, सेबन से होती है, थार्टीन से होती है, 13,91 होता है न, ठीक है, ठीक है, आईए, बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं, बहुत अच्छे, आप लोग कोशिस बढ़िया कर रहे हैं, हाँ, मैंने पूछा कि 100 और, 90 और 100 के बीच, देखो मैंने बीच वर्ड यूज किया, इसके जो बीच में आते हैं, आईए, मैं सब क्लियर कर देता हूं, देखो भाई, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98 और 99, हाँ, इसमें यह संख्या तो हमें छोड़ी देना है, यह भी छोड़ देना है, क्योंनी, मैंने इनके दोनों के बीच में कहा था, कितनी अभाज्य है, आईए, यह डिवाइड है, सेबन से, हां, 13 से, 91 से, बोलो हां, हां, 91 साथ से कट जाएगा, 13 से कट जाएगा, और 91 से भी गड़ जाएगा, 91, भी यह तो बिश्यात है, सब से कट जाएगा, सारी संख्याओं से कटेगा, दो से भी कट जाएगा, हम, और किस से कटेगा, कई संख्याओं से कट जाएगा, नहीं है, मुख्यता जो संख्याओं है, मुझे लग राजो किसी से नहीं कटेंगी, एकदम, सीता चति गवरा पारबती हैं, वो कौन सी हैं, आईए, दिखाते ह है नहीं कि देखने में कुछ लोग सीधा साधा लगते हैं सन्यासी लगते हैं भगवा कपड़े पहिन लेते हैं लेकिन साम को लगाते हैं कि समझ रहा हो सही बात बुल रहा हूं ना बुरा ना लगे किसी को यह देखने में लग रहा है लेकिन है नहीं ये है नहीं क्योंकि ये तीन से तो सिधा विदा कट जाएगा और फिर कौन है ये भी नहीं है ये भी नहीं है ये किस से कटेगा कुछ लोग अभी इसमें बहुत सारी संख्याइं निकाल दे रहे थे ये भी कट जाएगा तीन से ये भी कट जाएगा बहुत सारी संख्याओं से और ये ये भी कट जाएगा तो मुझे तो लग रहा है इसमें केवल एक के दू संख्या मिल रही है कि एक थो संख्या मिल रही है अभी यह लोग पांच पांच संख्या बता रहे थे कि अभाज्य है इसके बीच में 91 अभी संख्या को भी मता रहे थैं 90 जिसरी भी बता रहे थे recall तो आहिए कमाल है यह यह देखिए है तो यह पांच से कड़ जाएगा क्या यह भी कड़ जाएगा पांच एककम पांच नव पैतालिस उन्निस पंचे पंचानवे बड़ी मुसीबत है तो तो एकके संख्या बच रही जो लोग बता रहे हैं कि यह 95 है ना बच्चा यह भाईया यह 5 से डिवाइड है अ कि पांच एककम पांच नव पैतालिस उन्नीस पंचे पंचानवे होता जिनको पहाड़ा वाड़ा नहीं आता है वह कनफ्यूजन में होंगे तो कितनी मिली सिर्फ और सिर्फ एक मिली पता नहीं भगवान ये मिलेगी क्यों न मिलेगी कोशिस करो ये भी किसी से कटेगी क्या इसके भी होगा कोई न कोई देखे ट्राइ करिए तिवारी जी मैं कितनी बार बोलू आप क्या चाहते हैं कि मैं आपी का कमेंट पढ़ूं हां नीचे नंबर चल रहे हैं उन पर आप इंक्वाइरी करिए हमारे साथ ही लोग आपी के लिए इंतजार कर रहे हैं आप उन पर फोन कर ये दिन में बताएंगे आपको कि यह किसी से कटेगा क्या यानि यही एक है वास्तों में जिसकी हम लोग को तलाफ थी जिसका मुझे था इंतजार और इसी के लिए दिल था बेकरार यह मिल गई यानि इतनी संख्याओं में से जो मैंने इसमें पूछा था उसका सिर्फ एक ही आंसा था 97 यह लोग का बता रहे थे यह लोग बता रहे थ चलो लिख लो पटापट तो इस तरह से अगर आपसे कोई पूछे कहीं पूछे कि सौ और उसरी 90 और सौ के बीच में कौन सी संख्या है कितनी संख्या है जो अभाज्य है तो वो सिर्फ और सिर्फ 97 है कौन है 97 एक चीज और समझ लिए याद रखना काम आएगा कभी कभी कमपटिशन की परिक्षाओं में पूछ लिया जाता है कि सो नब्बे और सो के बीच कितनी अभाज्य संख्याएं हैं सिर्फ इतने पूछता कितनी है बस आपसन दे देगा एक पांच तीन साथ यह चाचा चाची लोग लगा देंगे आठ यह हां समझ रहे हो ना तो ऐसे पूछ लिया जाता है इसलिए यह जरूरी है आपको आना चाहिए इतना लंबा प्रक्ति कहां से हुई है पूरा डीटील में जिससे की कमजोर से कमजोर जो है ना बचवा और बचिया उसको भी आने लगे हम चलिए तो आप सभी भाज्या भाज्या समझ गए हैं आप लोग मुझे यह बताईए हैं सभी जितने भी साथ ही जुड़े हैं दो दो अभाज् अगला है भाग विधी से महत्म समापवर्तक भाग विधी से महत्तम समापवर्तक हम उसके पहले थोड़ा आउर लेलो दुचाठ्थी जब यह रखे हैं आये यह बताईए आपसे पूछा गया है यह बीटी सी की परिक्षा में पूछा गया सवाल है question है एक से बीस तक कितनी अभाजे संख्याए है पटापट बताइए BTC की परीक्षा में पूछा गया परफन है एक से बीस तक कितनी अभाजे संख्याए है बताइए जवाब दीजिए इस सवाल का जवाब बहुत से साथियों ने बताया है बहुत अच्छे बेरी गुट अजीद चौधरी ठीक है अरेसमी सिंग बेरी गुट और कोई अनिवन अरे कोशिस तो कर लीजिए थोड़े कोशिस कर लीजिए रच्छिवर आईए एक से लेकर 20 तक कितनी अभाजे संख्याएं हैं अभाजे संख्या क्या होती हैं कैसे होती हैं कितनी सुन्दर होती हैं बता दिया हूं पहले ही तो बताना तो है नहीं और क्या है एक ठ्यावर बता दो बाई कि एक से बीस तक की सभी भाज संख्याएं बताईए यह भी पूछा गया प्रस्न है इसका जो सबसे पहला जबाब आया है वो किनका है मैं उनका नाम जरूर बोलूंगा इनका नाम है पांडे जी बहुत अच्छा बेरे गुड और पां फीजा खान का अंसर आया है ठीक है बहुत अच्छे आप लोग कम से कम कोशिश तो कर रहे हैं और कोई निवन कोई है आई यह देखिए मैं बताता हूं इनके बीच में जो अभाज संख्याएं हैं एक से बीस तक मतलब एक से शुरू करना है एक चीज पहले यह समझ लीजि कर वार्न आप अभाज्य है यह बिरादरी से बाहर है मुझे रेहो ना इनकी कोई जाती धरम नहीं यह यह Security को यह दोनों नब कश्याद्व है ठीक है इनकी कहानी सुरू होती है संख्या दो से संख्या दो से सुरू होती है कुछ लोग अभाज संख्या में वन को काउंट कर लेते हैं जो की गलत है वन अभाज नहीं है ठीक है तो यह दो से सुरू होता है दो तीन पाच साथ अब नौ मत लिखना क्योंकि नौ बिसम सं क्या तो है लेकिन आभाज नहीं है ठीक है है 11 13 14 15 16 17 भी नहीं है ओनाइस यानि अगर हम बात करें टोटल नंबर आफ प्राइम नंबर तो एट है टोटल कितने है आठ शमज में आया ना नेह मिसरा जी नेहाज बहुत अच्छा बरिगुट बहुत अच्छे बरिगुट देखिये ये भाजन संक्या में सम्वी सम दोनों आती है तो ये भी वन से नहीं सुरू होगी भई साहाब पर अधा भी देख फ़एले यह लोग बहुत कुल में ज दो को भी काउंट कर रहें मतलब वी बिचारी सीदी साथी लग रहे हैं इसको कुछ लोग भाज्य में गसीट रहें कुछ लोग अबाज्य में भी गसीट रहें यह संख्या ऐसी है न जैसे रावन की नगरी में विवेशन जी थे राच्छा नगरी में रहते थे लेकिन बगवान राम चंद्र जी की पूजा करते थे तो वैसे यह क्या है यह सम संख्या है लेकिन यह अभाज्य है है अभाज्य है जैसे देखिए अरपना यादो अखले से यादो जी के घर की हैं लेकिन चुनाओ वीजेपी से लड़ने गई समझ रहे हो ना ऐसे कुछ है तो यह इसमें समझ गए ना तो भाज्य संख्या की सुरवात चार से होती है तो दो क्या है तो अभाज्य संख्या जो लोग इसको भाज्य में लगाए है ना जैसे सोनी गुपता का हो गया नेहा मिसरा का हो गया और फीजा खान का हो गया यह छे हो जाएगा आठ हो जाएगा नौ हो जाएगा दस हो जाएगा बारा हो जाएगा चाउदा 15 भी हो जाएगा 16 18 और 20 समझ में आया ना यानि इन की संख्या टोटल कितनी है यह चार हो गए चार आठ आठी 3 11 कितना हो गये 11 कितना हो गये 11 तो 11 यह आठ यह हो गया टोटल 19 और 1 से लेकर 20 तक बरह और एक ठी कहां गई जरए सोचिये और किसकी बुर्दी लग रही बताएगे किसकी बुर्दी लग रही है यह 11 है यह आठ है और टोटल एक से बीस तक निकालना था तो भाहिया कौंसी संख्या है जो इसमें से गायब हो गई कोई बताएगा नेहा नेहा जी 11 नहीं है 11 तो यह सामिल है न 11 तो है ना इसमें 11 नहीं है गलत भीजा खान नेहा गुपता प्रीति यादो बहुत अच्छे वन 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 विरादरी से बाहर है यह बहुत बड़ा पापकरा है इसको इसमें से निकाल दिया गया है वन यानि 11,8,19 हो रहा है और वन एक ऐसी संख्या है जो ना की भाज्य है ना भाज्य है कुछ नहीं है न मेल ह है ना फीमेल है यह दूफरे मिंच का है बीच वाला है समझ रहा हो ना चलो तो यह हो गए आप लोग समझ गए इसमें से कुछ और भी कोईश्चन अगर आप से पूछे हैं तो आप लोग पहले फेल हो जाते हैं अभी एक ठीपूछा था सब फेल हो गए थे एक बार फिर स यह इमांदारी से देखते हैं कितनी बुद्धी आती है आपके पास चलिए अरे भाई कलसवा लाइक नहीं कर रहे हैं आप लोग पानी नानी पीले लेंच कर दें का जब तक लाइक ना करोगे अब हम कुछ न बोलेंगे एक अच्छर न बोलेंगे एक सब्द न बोलेंगे अधाय से ज्यादा कोई नहीं लाइक करा है कि मतलब कि मैं अगर ना बोलूं एक मिनट देखने दो तो यह लोग अभी तक केवल 44 लाइक करें बस अब हटा-फट हर कोई पहले लाइक करिए उत्तरवाद बताईए जल्दी करिए फटा-फट जल्दी से फटा-फट हाँ तो इसके आगे मैं कुछ बताई नहीं पा रहा हूं जल्दी से वही देखिए आपकी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं इसे जबर्जस्ति मत समझिए अगर मैं आपके लिए कलाफ चला रहा हूं सब कुछ चोड़कर के हमारी कोशिस है कि यूटूब पर आपको बिल्कुल फिरी पढ़ा दें हां सारा सिस्टम लगाएं आपके लिए तो आपकी भी थोड़ी से जिम्मेदारी बनती है कि आप उसका निर्वाहन करें नहीं तो बहुत बड़ा पाप होता है समझ रहें तो इस उसे कपट मित्रफे चोरी बाकी आगे की लाइन तुम सभी जानते हो हां तो इसमें मैंने पूछा था कि ट्वंटी वन से थार्टी तक कि इतनी संख्याएं हैं जो अभाज्य हैं जिसमें से बहुत से लोगों ने अपनी अपनी राय दिया है परिति आदो बोल रहीं कि आरती मेरा वाला छाप ली है दिव्यागुपता बोल रहीं कि नहीं नहीं मेरा वाला छापी है मतलब लग रहा है इन लोग के पास जब बुद्धी बगवान दे रहे थे यह लंच करने चले गई थी हां काय है कोई दूसरा काय चापेगा तुमा यह देखो सहाना परवीन सहाना परवीन गलत है 21 यह थिरी से डिवाइड है सेबन से भी डिवाइड है 21 से भी डिवाइड है यह अबाज नहीं है 23 है फिर 24 भी नहीं है 25 भी नहीं है 26 भी नहीं है 27 भी नहीं है 28 भी नहीं है 29 है बसके वल दो संख्या है जो अबाज है सिर्फ दो ही संक्या है जो अभाज्य है इसमें कुछ ऐसे खिलाड़ी है खतरनाक इनके नाम में बोल दूँ जैसे तो साहना परबीन की बड़ी बिज्जती हो जारी नहीं बोलेंगे इन्होंने सारे नंबर बता दिये थे नेहा बर्मा ने भी 27 को भी बताया था नेहा जी 27 तीन से भी कटती है तीन नवा 27 पहाड़ा वाड़ा याद कर लीजिए नो से भी कटेगी 27 27 खुड 27 से कटती है और कॉन बताया था जिनुने गलत किया था फीजा खान इन्होंने किवल 26 बताया था सारिता देभी आपका भी गलत था और नेहा मिस्रा ने सही बताया था बहुत पहले पिछले जनम में इन्होंने बता दिया था अक्सर लोग ने 27 को भाज्य में गिना है 27 अबाज्य में गिना था यह भाज्य है ठीक है आगे एक सवाल और भी पूंचे की रहने दें अब चली हटा यह बहुत हो गया अब बहुत हो गया बहुत टाइम भी हो रहा लग रहा मुझे तो आगे क्या करना भाया इसमें भाग विधी से एचसी अफ बताना है अब भाग विधी से एचसी अफ 699 और 324 आईए टॉपिक दिखाईए फिर से एक बार है टॉपिक की स्क्रीन पर दिख रहा नीचे ए बी ह से एचसी अफ इसको नहीं बताया था ना अभी तक थोड़ा इसमें स्याही भरना पड़ेगा कहा अभी पहले ही बता दिये हैं अच्छा ठीक है सिल्पा के सरवानी आगे पढ़ाएं ठीक है अब मुझे बताईए जो लोग काफी छट पढ़ाय रहे हैं 699 और 324 इसका आच किसी अब बता दीजिए तो फटा-फट बताईए जल्दी करिये बड़ा देर हम रुक-रुक के बोलेंगे क्योंकि कुछ लोग बहुत भयानक गारी देते हैं बाद में कहता है इतना तेज तेज बोलोगे था हम कोई चलने में पहुत तेज है लोग हमसे हो जाते परएसान इसमें लगाई नहीं हाने में तgt का मतलब यह नहीं जा खते रहते हैं दूए मिनिट में कि समझ रहो ना इसी में टाइम बचाते हैं इतने जगा बाकी हर जगा टाइम नहीं बचाते हैं कि अपना रिपीट हो रहा है अच्छा एक बताया हूं भागविदी से नहीं बताया आज बड़े-बड़े कोश्चन करवाएंगे बताया भी होगा तो इसमें बड़े-बड़े कोश्चन होंगे यह क्या बता रहे है वहीं एक आंसर आएगा इसका जो भी आएगा वन एक आंसर होगा यह सब यह चार आठ बारा चबुदा पता नहीं का का बताया जा रहे हैं चलो ठीक है आईए जैसे बस ज्यादा नहीं बताएंगे टेंशन मत लीजिए थोड़ा सब्र बना के रखिए 699 है यह 324 है अगर बताया भी था तो यह अलग है सवाल बिल्कुल थोड़ा सब्र बना के रखिए अलग है है ठीक है अलग है इसका भाग इसमें कितनी बार जाएगा गिंती बड़ी-बड़ी है पेपर में वैसे छोटा छोटा नहीं आता मैं जो बताया भी था बहुत छोटा-छोटा बताया था कि देखो ना मुख्यां 3 का बार च्यम में कितनी बार जाएगा पहले हम राइ करेंगे टो एपीन का बाता प्रौश तो हम दो बार ट्राइज करेंगे डोब लॡट प्र覺 लाइग तो तो तूसे भी पींवे हो जायागा यह पक्का है कि इनको घटाइए कि इतने आएंगे कि अप्ट्रेक करेंगे वन नो में से चार गया फांच फिप्टी बनाया ना देखिए मैं क्या बताना चाहता हूं जो लोग सोच रहें बताया था कोई दिक्कत नहीं यह कुछ नया है देख लीजिए हजम हो जाएगा ठंडी का महीना है गर्मी में होता तापच हो जाती है आये तो यह जो फिप्टी बन बन जाएंगे हम लोग के जो बच्चे होंगे वह बच्चे हो जाएंगे अभी के लिए हम लोग के ममी पापा हम लोग उनके बच्चे है और जो हम लोग के बच्वे होंगे ना वह भी अपने जमाने के ममी पापा हो जाएंगे मतलब जन्रेशन वजलती जाती है ना ऐसा इ यह लगभग पांच यह बार जाएगा छे कम छे चे पंचे तीस कि मैं बताया था इसलिए ज्यादा नहीं जलवा रहा हूं कि तो यह घटाएंगे तो कितना आएगा भाया आपको पता अठाराएगा चौदा मैं से जागे आठ एक अब यह भाजक बन जाएगा और यह अब भाज्य बन जाएगा अब दो बार जाएगा कि 12 मैं से चा ओ गया पांच यह 15 अब यह भाजक बन जाएगा ये गिंती यहां आ जाएगी फंदरा एकम 15 को समझ में आ रहा न सभी को हाँ एक सीएफ कितना आएगा तीन आएगा तो यहां 15 उतार देंगे है दिर फ़स्ट इयर सिकेंड तीर फार पोर जोभी तो लाइस्ट में जो सब में कॉलिफाय होता उसी को नो करिया मिलती है हुँ झाल जैसे अगर आप यह कर रहे हो तो फर्स्टीयर में पास हो गए सेकंडीयर में पास लेकिन थर्डीयर में लटक गए ना तो डिग्री नहीं मिल दि तो ऐसे यह हो गया सभी समझ गए तो यह टॉपिक भी खतम हो गया अब एक नया टॉपिक पढ़ेंगे हम लोग क्योंकि हमें जल्दे-जल्दी खतम भी करना है नया टॉपिक का खतम करना है हाँ पहले तो एक ठीचीज बताओ पूछें कि ना पूछें तो अंकों की बड़ी से बड़ी अभाज्य संख्या बताईए दो अंकों की बड़ी से बड़ी अभाज्य संख्या बताईए परिक्चा में पूछा गया है अनामी का कुमारी ठीक है अनामी का बहुत अच्छे मैंने प्रस्न पूछा है अब कान में तेल डालके मत बैठ जाईए बोल लिये दो अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या जो की अभाज्य हो अमित सिंग कहीं करवा दो यार वही एक काम करवा दो तब भी ठीक है कह रहें कि अपकी साधी हो गई यह की नहीं साधी हो जाती तो रात में आ रहे थे कुछ तो दिमाग लगाओ थोड़ा था यार अब बड़े हो गयो आई चलिए आगे बढ़ते हैं फिलालो समझाक में था सौरी बुरा नहीं मानना चलो अभाज्य संख्या भाज्य संख्या हो बड़ी अभाज्य संख्या बताना था तो 97 है 97 सही है 99 गलत है कि आगे बड़े है ठीक है हूं है बाकी नहीं पर अधारित कुईश्चन है ज्यादा आप लोग बोर महसूस कर रहें तो बोरिंग सा लग रहें अब हम लोग कुछ अलग करते हैं कुछ अलग करते हैं बताएं चलिए भिन्न को परतिसात में बदलना अब एक नया चैप्टर आपका शुरू हो रहा है चैप्टर नंबर सेबन है चैप्टर नंबर साथ अध्याय साथ शुरू हो रहा है जिसकी सुरुवात हम कल करेंगे ढंग से आज थोड़ा सा आपको दवडाएंगे बस ठीक है इसक स्पान है कि अनिदे महीं परतिस Blues इंगलिस में भूवर नेम परफेंटेज बोलते हैं कि यई प्रतिशत को हम लिख सकते है प्रतिधान सथ भी पता यह सई लिख रहा हुं तो यह क्वार्ण आपका एक मिन रुकी है तो दूड़ा अपने आपको अच्छा बनाता हूं यह लेजिए मड़न जवाने में थोड़ा अच्छा दिखना जरूरी है थोड़ा बदला की नहीं है आए देखिए तो परतिसाथ नहीं पहले हम थोड़ा एकदम बहुत है बेसिक में चलेंगे कल इसको हम फटा-फट पढ़ाएं कल परतिसाथ खातम कर देंगे कि आए देखिए जैसे मनें लिखा 100 कि आंडेड़ का पाँच परसंट जानते हो क्या होगा ह닌 है प्रहले अट का पांच परसंट कितना हो यहाँ पर लिकाना प्रतिस पैससत मतलब सौ में कितना बस वही का मतलब है परसंटेज जितने कभी परसेंटेज निकालना है उसको 100-100 के टुकड़े में बाटते हैं और जितना बोलता है उतने उसका उत्तर होता है जैसे 100 का 5% का मतलब 5 इसमें कोई नियम नहीं लगाना मैथ का इसको बुड़ो दादा भी बता लेंगी और एक अच्छी बात है न हमारी कलास सेबंटी और एटी साल के दादा और दादी जी भी देखते हैं जिनके आसिरबात से हम चल रहे हैं वह अपने पोतवा को पढ़ाते हैं देखके कहते हैं एक दिन एक दादा जी फोन किये थे कुंड़ा परताप गड़ से पता नहीं आनंद सिंग ऐसा कुछ नाम बता रहे देखते हमारे जमाने में तो इतना था नहीं गुरुजी मुझे गुरुजी मत हो दिखते हैं तो आपके नाती पोता संवान है पोता नम मतलब प्रकू अपर परसंट पांच हंड्रेट का पंद्रा पर्फेंट पंद्रा तोड़ा तेना मेड़ा लिख रहे हैं वह अलग बात है लेकिन आप समझना है हंड्रेट का दस पर्फेंट मतलब दस यानि कहने का यह मतलब है कि 100 का चाहे जितना पर्सेंट निकालेंगे उसका अंसर उतने आएगा याद रखना राहूल जी नीचे नंबर चल रहा है नंबर चल रहा है आपको दिखता है कि कम दिखता है दिखता है तो निभेदन है उस पर आप भूजा लीजिए सब अपना जो भी करना है वाकित मैं कितना होगा फिर अबताएं कि 200 का 5% कितना होगा को सिस करिये आईए मैं बताता हूं 200 को हम लीख सकते हैं 100 धन्सों यह अभी तो मैं आपको मैथमेटिक्स के रूल में नहीं पटकाऊं अभी तो मैं सिर्फ और सिर्फ आपको दिखा रहा हूं कि मैंत कितना प्यारा लेंग् स्तों डिखा किन ऑड़ता है 2,30 लीख सास में घर रहा हे है तो घनीजोंन्हें तो आपको मैं पर्यों होता है जािसे जमीन फर्स द॑ं रहा बंड़ बहाएक को पहलाने वह होता है मैथ का काम लगा ना जिस दिन आदमी का डेथ होती है मृत होती है वह भी आज कल सर्टीफिकेड बनता है कितना बजे कर कितना मिनिट कितना सिकंट पर अंतिम सास्थ लिए समझ रहो तो मैथ ऐसा सब्जेक्ट है यह सिर्फ नौकरी के लिए नहीं पढ़ा जाता है इसमें प्लस 100 कर सकते हैं हमें निकालना था इसका कितना 5% तो भाईया 100 का 5% सबको बताया हूं उपर 5 होता है इसका भी 5 होगा दोनों जोड़ दीजिए 10 हो जाएगा इसमें कोई नियम नहीं लग रहा है आप सोच रहे होंगे यह कौन सी मैथ है इसमें कोई नहीं लग रहा है मैंने बताया ना कि 100 का 5% 5 होगा तो 200 का 5% सब दन सो यह नि 5 510 अच्छा ठीक है ठीक है यह बताओ भाई 500 का 15% कितना होगा बीना किसी नियम के अभी मैं नियम भी बताऊंगा पहले थोड़ा सबर रखिए कितना होगा एक बात और बता दें दिखा देते हैं बड़ी खतरनाक लोग परिसान है थोड़ा रुख जाईए दिखा देता हूं इन्हें जो पूरा कंपलीट मैथ मातर एक महीने में सीखना चाहता है 26 जनौरी के बिसेस मौके पर आपके लिए एक बिसेस तोफ़ा है आप इसक्रीन पर देख रहे न आप आजी प्ले इस्टोर से पीवियार स्टडी अप्लिकेशन डाउनलोड करके जाकर इसे ज्वाइन कर सकते ह हैं पूरे 50% का डिसकाउंट चल रहा है ठीक है पूरे 50% का अगर चाहें तो जाकर के ले सकते हैं बिल्कुल जीरो लेबल से आपको यहां से मैद सिखाए जाएगी यहां से जोड घटाना गुड़ा भाग से सुरू होगा एक बार जाके अवसे ट्राइब करें कुछ भी ड हो गया खतम कि आये अब अपने टॉपिक पर चलते हैं उमीद है कि आप लोग समझ गये तो भाईया इसका क्या होगा इसको आप सो धन्सो धन्सो तोड़ सकते हो पांच बार तोड़ोगे और हर एक सो में से पंदरा निकालोगे तो पंदरा पचे-पचात्तर इसका अंसर ह कितना होगा 75 अनामिंका कुमारीजी दिल्कुल फ Pi यूटूब पर उभिपधा नि लगता आ भिलकुल परिशान मत होना कोई पेमेंट नहीं लगता एकदम फ्री है ये ठीक है कुछ भी नहीं लगेगा ऐसा मत सोचना कि मैं बिल भेज दूंगा अगले महीने कुछ लोग तो ऐसा डर जाते हैं कि यूटूब पे पढ़ रहे हैं अगले महीने ऐसा नहीं भी ला जाए नहीं तो तुमारे घर भी लूल नहीं आने वाला टेंसन मतलो तो ये समझ गए अब हम चलिए नियम पे चलते हैं ये तो मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ इनका परिचय करवाया लेकिन ये हर जगा नहीं काम करता है ये बुद्धी हर जगा काम नहीं आती जो यहां पे लगाया ठीक है हर जगा नहीं लगती है आईये मैं बताता हूं इधर देखिए अगर मैंने कहा कि 320 का 5 पर्षेंट बताओ अब यहां पर तो वह बुद्धी लगेगी नहीं जो मैंने बताया था क्योंकि 300 को तो आप 100-100-100 कर सकते हो लेकिन 20 का क्या करोगे इसका यह तरीका होता है जो नंबर होता है उसको ऐसे लिख लेते हैं गुड़ा कचिन लगाते हैं वो गिंती लिखते हैं जितना पर्षेंट निकालना होता है और उसको 100 से भाग कर देते हैं बस यह तरीका होता यही होता है कि आपको ऐसे भी कर सकते हो ठीक है आया समझ में इनको एक 0 से जीरो कट जाएगा अब इनको आवर भी आप डिवाइड कर सकते हो कितने से भाई काट दो 5 एकम 5 पांच दूना 10 हां दो से इनको काट दो तो 16 आएगा यानि 16 होगा कितना आएगा सोल आएगा कुछ लोग यहां परसेंटेज का चिन्ध लगा रहे हैं जो कि बिल्कुल गलत है हम खुद इसका परसेंटेज निकाल रहे हैं तो यहां परतिसत का चिन्ध नहीं लगेगा यहां इकाई में लिखा जाएगा बहुत इतनी इकाई होगी यहां पर संटेज का चिन्ना नहीं लगेगा ठीक है ना भाईया आप लोग कलास को लाइक नहीं कर रहें और बहुत से साथी चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं करें क्यूं पचास परसेंट बताईए बताईए कितना आएगा जल्दी करिए नेहा द्रावत मीत माही ठीक है बताईए आईए मैं बताता हूं पचास परसेंट ना तो सबसे पहले आप वो नंबर लिखिए गुड़ा का चिन लगाईए वो संख्या लिखिए नीचे सो से भाग करिए यह तो तरीका बताया हूं इनका कट गया इनका कट गया एक इनका कट गया यहनी 38 को फाइब को मल्टीपल तो पांच अथे चालिस हांफिल चार पांते ही पंद्रा चारों नाइस हो गया एक सोनब्बे अंसर अनन्द पाल बहुत अच्छे गुरुजी धन्य हुए हम जो आपके दर्शन पाए चलिए सर्दार मीना थीक है तो आप सभी समझ गए यह था बी टी सी मैथमेटिक्स ना डी एलेड का जो गडित है वह इसमें इतना ही है इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है ठीक है आगे बढ़ें आगे क्या करना है ठीक है चलिए यह सब आप लोग कर लेंगे तो इसमें डीटियल में घुसेंगे कल हम डीटियल में कल पढ़ाएंगे आज तो डीटियल में ज्यादा पढ़ना है नहीं हां लेकिन कुछ सवाल आप देख लीजिए जो कल पूछे जाएंगे आपसे बताएए संख्या 25 यह 100 का कितना परतिसद है कोई बता पाएगा कल मैं इन सब को डीटियल में करवाऊंगा अंड्रेड का 25 कितना परसेंट है है ना जीव टाइब का हां बताएए चार परसेंट है बहुत अच्छे वाई आनंद जी बेरे गोड लग रहा है कि अपकी बार अंडेड पार चलिए ठीक है बहुत अच्छे आप लोग प्राइब करते रहिये कुछ लोग बता रहें 25 परसेंट कुछ लोग बता रहें चार परसेंट 25 जो है वो कितना परसेंट है कैसे निकालेंगे आप जानते हैं कैसे निकालेंगे कोई जानता है कि नहीं आइए मैं इसको बताई देता हूं अब लगे हाथ जब आप लोग आई गए हो तो बताई देता हूं देखिए मैंने पूछा कि संख्या 25 जो है वो 100 का कितना परसें तो का होए कि कुछ ना होए ना वही हाल है अंसर तो लिख दिये लेकिन अगर केवल फोर लिखे हो तो गड़ बढ़ है यह फोर परफेंट लगाओगे तब ही सही है नहीं तो गलात है कि ठीक है कि संख्या कह रहा है कि पचीस सौ का कितना परसेंट है हम मानते हैं कि भाई मैत में माना बहुत जाता है माना एपरसेंट कितना है एपरसेंट है तो अभी अभी परसेंटेज में बदलना आपको बताया था बताया था ना हां बताया था कैसे बदलते हैं जो गिंती ह होती है उसको साव से गुड़ा कर देते हैं ऐसे ही तो करते हैं आप लोग कर ले न ठीक है ठीक है अस्वनी कुमार ठीक है अस्वनी बेरी गुड चलिए पता नहीं कहां से आ जाते हैं जा बता हूं हाई यह टू बटा फाइब को परसेंटेज में बदल लिए तो देखिए परसेंटेज में अगर कोई भी नंबर को बदलना है तो हमें उसको हंड्रेड से मल्टिपल करना होता है क्या करना होता है 100 से गुड़ा करना होता है इसे हमें पर्सेंटेज में बदलना है और अगर पर्सेंटेज का मान निकालना है यानि पर्सेंटेज हटाना है तो हमें 100 से भाग करना होता है यानि 25 को क्या करेंगे 100 से भाग करेंगे इसको काट दीजिए इक विप्कवल 40% आएगा पांटे जी बिल्कुल सही है आपका गलत नहीं तोपिक क्या-क्या है यहां पर हम क्या-क्या पढ़ेंगे पहले यहां पर देख लेते हैं कल हमने परतिसत का अर्थ बताया था परतिसत का अर्थ यह कल आप लोगों ने मतलब समझा था आज हम समझेंगे परतिसत में बदलना और पढ़ेंगे परतिसत का मान परापतांक तथा पुडांक से परतिसत निकालना यह कुछ टॉपिक हम डीटियल में पढ़ेंगे तो हमारे साथ पूरा इंड तक बने रहिएगा ठिक है आकांचा जी बिल्कुल सही है सबनर आठोर जी नेहा बर्मा वेरी गुड़ आप लोग कोशिस अच्छी कर रहे हैं तो यह हो गया सबसे पहले परतिसत का आर्थ में कली बता चुका हूं आप सभी जान रहे हो आईए परतिसत में बदलना एक बटा पांच वो परतिसत में बदलिए जल्दी जल्दी से ज अधर थोड़ा सा लाइट कम लग रही मुझे तो ठीक है जलिए जल्दी आईए फटा फटा आईए जो बटा पांच को परसेंटेज में बदलना है वो तो मैं आप ने कर लिया निकाल लिया प्रियांसी सिंग्ग अस्वनी ठीक है बहुत अच्छे मैं थोड़ा सा इसको मि कि यहां पर याद रखना है कि अगर परसेंटेज में बदलना है तो बहिया 100 से गुड़ा कर देना है कि अगर परसेंटेज का मान निकालना है यानि परफेंटेज का चिन हटाना है तो 100 से भाग कर देना है यह याद रखा दिख है रोशनी कुमारी सिल्पा के सर्वानी वंजीत बहुत अच्छा इसको 100 से सिर्फ और सिर्फ परफेंटेज में बदलना है में का मतलब इसको 100 से गुड़ा करना है तो बान अपान 5 पांच से काड़ देजिए एकोल आएगा 20 यहां पर परफेंटेज का चिन जरूर लगाना लेकिन एक चीज़ और याद रखना अगर कहीं ऐसे कुश्चन दिया है समझना अगर ऐसे कुश्चन दिया है पांच बटा चार परफेंटेज का मान बताईए तो यहां पर देखिए परसेंटेज का मान है यहां पर है को परफेंटेज में बदलिए दोनों में अंतर हैं है यहां पर हम 10 से मल्टिपल कर रहे ते यहां पर भाग करेंगे या 5 बटा 4 किसको हम क्या करेंगे 100 से भाग और कि कि यह मंभज रहो कि नी इसको कि नीचे छीपा लेते हैं यह तरीक आप जानते हो कि नी फाइनल में पहली भिन लिख लेते हैं इसको पलड देते हैं वन अपान हंडे काट देंगे एक बटासी आएगा यह पांच बटा चार परफ्रेंट का मान है एक बटासी लेकिन इसमें कुछ लोग थोड़ा सा कन्फ्यूज हो गया हूं क्योंकि यह थोड़ा गंदा सा लग र बताईए दो सो परतिसत का मान है आप कोगे यह किस चीज का है दो सो परतिसत नहीं यह ऐसे ही दिया है अगर तो कैसे करेंगे बताईए जो सो परसेंटेज का मान बताईए कोई बताएग एनिमन सबसे पहला जबाव मान सिंग्ग अनामिका कुमारी रोसनी मन जीद थीक है आईए आप समझ रहा हूं न मैं क्या कहना चाहता हूं अगर परसेंटेज में बदलना है नइनि परसेंटेज का चिन लगाना है मतलब तो सो पहला जबाब इसमें जा रहा है पर्षेंटेज का मान निकालना इसमें पर्षेंटेज का चिन नहीं लगेगा नेहा बर्मा जी याद रखिए ठीक है इन्होंने पर्षेंटेज का चिन लगाया है रोसनी कुमारी अगर इसका मान निकालेंगे तो जो आंसर आएगा उसमें पर्तिसत का चिन नहीं लगेगा य यह भी याद रखिए कि आले आपने सही-सही किया लिकिन अगर आपने अंसर में पराप ने लगा दिया तूतर गलत गलत है हुंतर गलत है कि पर्सेंटेज का मान निकालना यानि हमें साल से भाग करना है काट जाएगा दो आएगा फै fierसका दो आएगा फिर्प दो आएगा संटेज चिन लगाया तो गलत और यहां पार भी मान निकालना था यहां पे भी मैं भी चीन नहीं लगेगा है लेकिन द्यान रहे यहां पर एक ची गोर से समझ लीचे हैं अगर ये कुश्चन है चार बटा पांच को परतिसत में बदल ये तो भाईया यहां पर आंसर में चिन लगाना परसेंटेज का मोश्ट मोश्ट इंपॉर्टेंट है समझ रहे ना जैसे फॉर अपांट फाइप परसेंटेज में बदलना है मैंने कई बार बताया अगर परसेंटेज का मान निकालना है तो साउसे भाग करेंगे अगर परसेंटेज में बदलना है तो साउसे गुड़ा करेंगे हाट ऑफ पांज चुनदस यवज नथें और यहां पर अगर पर्सेंटेज का चिनल अलगये त्व फिर इंधायत यहां पर लगएगा पैसे हो गया साथि के लिए बराद कठा हुई दूलाहन भाग गई समझ रहो परसेंटेज का चिन ना लगाए हो यह बिल्कुल वाई से लगेगा फिर आंसर का कोई मतलब नहीं किम अयाने आपने क्या प्रतिसमस में और प्रतिसम का मान कि दोनों साथी में सीखा न कि लिए कुछ और भी मित परते हैं इसको बोलते हैं विन्यह को परसेंटे में बदलना मिन्य हो फिजा खा न समझ में आया प्रियांसी सिंग सभी को समझ में आया चलिए किसी को कोई डाउट कोई प्रॉब्लम तो बताईए नहीं न यह समझ गए आप लोग ठीक है तो बताईए रउदा बटे 25 को परसेंटेज में बदलिए आंसर बताईए इसका जल्दी से यह कुष्टन नमबर 10 है मान लीजिए आ आप लोग इसका आंसर बताएंगे तो ऐसे क्यों टेन और ऐसे कोईश्टक लगा कि इधर अंसर जल्दी करिए कि कमेंट में ज्यादा देखता हूं तो यह घड़बड़ है कमेंट ज्यादा नहीं देखना चाहिए नहीं चौदा बटा 25 को परसेंटेज में बडलना है जल्दी खातम करना चाहिए बहुत ज्यादा कोईश्टन नहीं करवाना चाहिए न यह बता देता हूं 56 परसेंट आया है सबसे पहला जवाब नहीं हां मिस्रा का है अनामिका का भी ठीक है और अनूपम मौर्या चौदा बटा 25 को % में बदलना है यानि हमें क्या करना है 14 बटा 25 को 100 से कुड़ा करना है के 25 एकम 25 25 चौगा 100 और 14 चौगा 56 परसेंटेज में बदलना था तो अंसर में परसेंटेज का चिन लग जाएगा जीक है कोई डाउट सालिनी मिस्रा समझ में आ रहा है न किसी को कोई डाउट नहीं न आगे बढ़ें फिर हम लोग चलिए आईए फटा फटा आगे बढ़ते हैं यह हो गया इतना तो मुझे उमीद है कि आप लोग कर ले जाएंगे अच्छा इधर देखो फिर कर लोगे तो बताओ 0.15 को पर फ्रेंटेज में बदलिए जल्दी बताईए कुश्चन नंबर अगला इसको देखिए पूछना ही अर्दम नहीं चाहिए बताना भी चाहिए थोड़ा समाउका देता हूं बाखी तुम्हें बताता ही हूं देखिए जितने भी नए साथ ही जुड़े हैं सभी दरसक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें फिल्कुल फ्री है यूटूब पे ये कलास सब्ता में तीन दिन रेगुलर होती है दो मुआर मंगलवार और बुद्वार को बाकि अगले तीन दिन रिवीजन होता है आप रि किसी को अगर दो बिमारी लग गई अगर अलका और के इसके कैंसर भी हुआ है जमालो कैंसर तो अलक चीज हो गया इसको अप्रेशन भी हुआ है तो किसकी किसकी दवाई खाएंगे पताए यह पहले आप रेशन की खाएंगे जिसमें बहुत-बड़ा लगा है या ठुखार तो ऐसे इसमें एक से अधिक बिमारी कुल मिला के है मान लीजी तो इसमें पहले से आरेड़ी दसमलो लगा है ठीक है तो पहले हम दसमलो हटाएंगे तो दो अंक पर दसमलो है तो यह हटेगा तो नीचे 100 से भाग हो जाएगे अभी हमने पर्सेंटेज में बदलने के लिए कुछ नहीं किया है पर्सेंटेज में बदलने के लिए चुकी हमें 100 से गुड़ा करना होता है 100 से मल्टीपल करना होता है तो अब हम इसको 100 से मल्टीपल करेंगे पर्सेंटेज में बदलने के लिए अब यह जीरो से जीरो कट गया इक्कॉल पंद्रा परसेंट है समझ में आया वो केस पढ़ाई कर लीजिए नहीं तो ब्लॉक कर दिया जाएगा निबेदन है आपसे सरद्धा पूर्बग विनमृता पूर्बग कोई कहां से है तुम ठेका नहीं लिए पढ़ लीजिए अगला जीरो पॉइंट सेबन फाइब वो परसेंटेज में बदल लिए जल्दी बताईए ब्यूटिफुल गर्ल नाम तो भाई आप लोगों का बड़ा अच्छा अच्छा है जते कि का अच्छा है वह ऊतर में दे कर आहा है कि मद्ग नहीं बताएं लजा जाते यह अंसर बताने में सरमजाते ह्ाला के लिए फेटिंग करने को देखलो प्र पढ़ानी मालिक है पढ़ा पने कमन इधर आपर चाहर चटिंग 되면 हिसम में इसमें अगर दो अंग पर श्रम लया से एक अनुमान लगा लीजिए तो उसका है फोटना ही आता है तिक आ रहता है बहुत अच्छे बेरी गुड बेरी गुड बेरी गुड असाना थी कर साना बहुत अच्छे अब लेंगे विसे पता नहीं साना एक सना है बगवान जाने इनकी चलिए आए देखिए यह हो गया कि 0.35 और 0 और 0,4 सेंटेज में बदलिये कितना आएगा वसिश करते रहिए फटा फट 1,25 और और 0,25 और और लिए जल्दी करिये दाइक साने में क्या जाता है जारों से डर करनाओ का पार नहीं होती और कौसिश करने वालों की कभी हार नहीं होती तो कौसिश करते रहिए है न चलिए इनको अगर पर्सेंटेज में बदलेंगे हमें सब को पता है इसमें अगर 100 से गुड़ा करेंगे ये 75 पर्सेंट आएगा पर्सेंटेज में बदलने के लिए सब ही को सिर्फ और सिर्फ साउ से गुड़ा करते हैं कि लाश्ट में चाहिए इतना जीरो लगा दीजिए कोई मतलब नहीं है अगर इनको हम गुड़ा करेंगे तो दूज जीरो में आउर आ जाएगा दीन अंक पर पहले से दस हमलों लगा है तो क्या होगा बताएए जड़ा सोचिए इसमें क्या आएगा भई कुछ कह रहें 35 इसको तो डीटियल में बता देता हूं पहले तो हम इसका दस हमलों हटाएंगे तो यह कुछ आयसे बनेगा तीन अंक पर दसम्लों तो फिर सो से गुड़ा करेंगे जो जीरो से दो जीरो कट गया है एक सुनना से एक सुनना यह कट गया इनल में 35 परसेंट आया कितना आया 35 परसेंट देखिए जितने भी हमारे साथी जुड़े हैं दर्सक वो कलास को लाइक नहीं कर रहे हैं अगर वो थोड़ा सा सेर कर दें दिल लगा के न यह संख्या 100 के उपर हो जाए और अगर 100 के उपर चली जाए न जो बची हुई थोड़ी सी मेहनत मैं नहीं क कर दूंगा हां पूरा 100 परसेंट आपको मिलेगा लेकिन उसके लिए 100 बच्चे भी तो होने चाहिए ठीक है यह सब को पता है इसको भी कर देते हैं देखिए 4.25 पहले इसमें से दसंबलों हटाएंगे इतने यंक पर दसंबलों लगा है उतना जीरों लगा के नीचे क्या करेंगे भाग कर देंगे अगर आपको यह नहीं पता कैसे हुआ न तो आप पीवी आरे स्टडी का बे बेसिक मैथ बिल्कुल जीरो लेवल से ठीक है उसमें सब सिखाया जाता है यह तो मैंने सिर्फ दसंबलों हटाने के लिए 100 से भाग किया अब चूकी हमें परसेंटेज में बदलने के लिए 100 से गुड़ा करते हैं यह लों हो गया दो जीरों से दो जोरों कट गया 425 परसें देखा जाया या अंसर गलत है कि सही है आईये इसकी ज्याच करते है अगर इसको पकड़के हल करें पर यह आ जाना चाहिए अगर यह आ जारा तो सही तो बैटवा मिल जा बैटवा को पकड़ तो बाप यह मैंने बताया है कि कि पर्सेंटेज का चिन हटाया जाता यानि इसका अगर मान बोला जा निकाली तो बहित हो मैंने बताया है कि ऐसी सिती के लिए सोसे भाग करते हैं करते हैं न तो यहां पर 2 0 है यहां पर दो अंक पर दसंबलो हो जायेगा यह तो बड़ा प्यार से आ जा रहा है फिर वही आ गया न जहां से चले थे वहीं पर आगये इसका मतलव सही है वोय भी आंसर पकड़ के आप जांच कर सकते हो आंसर से उत्तर से कुष्च ना जाना चाहिए यह इसमें आप खुदी कर सकते हो हम सब के साथ हैं हम नहीं है सब के साथ यह student है उनका नाम है उनका क्या नाम है हम सब के साथ है लोग तो खुदे पागल हो जाएंगे सुन सुन के आई यह ठीक है इतना हो गया तो इसमें यह दोनों टॉपिक आपके क्लियर हो गए परसेंटेज का मान परतिसत में बदलना परतिसत का अर्थ और प्राप्तांक तथा पुडांक से परतिस जाता है यही तो मिलता है लाइब में और मिलता है क्या है कोई डाउट थोड़ी बता जाता है चलिए एक बार मैं फिर से बता दूंए रेगुलर क्लास सब्ता में तीन दिन होती है रात के 10 बज़े से 11 बज़े तक वाकी तीन दिन रिवीजन होता है अगर आप सातों दिन पढ़ना चाहते हैं तो आप पीवीयार स्टडी अप्लीकेशन डाउनलोड करके कोर्स को इन्रोल कर सकते हैं वहाँ पर सातों दिन पढ़ाया जाता है क्या दी कोई छात्र समझना कि 700 के कुडांक में चार सो बीस मार्क्स कि हासिल करता है हासिल करता है तो परतिसाद बताईए प्राप्तांक को का परतिसाद बताईए इस पर 4-5 कुश्चन करेंगे बताईए आपने अक्सर बहुत सारी परिक्षाएं दिया होगा कि सबसे पहले हाई स्कूल में ही परतिसाद देखा जाता है फालानवाक लड़कवा तो 80% पाया है अरे पहले के जमाने में हम लोग से थोड़ा और पहले बड़ा मान होता था कोई लड़कवा अगर प्लड़किया पास हो जाए हाई स्कूल में ना फास्ट डिविजन बड़े बड़े गाउं में चर्चा होती थी पहलानवाक बिटियवाद कि परसेंट पाया है आज की जमाना में 99 परसेंट पाने वाले कभी को मतलब हम खीचड़ी करते हैं समझे रहा हो ना तो इसमें सबसे पहला आंसर आया है नेहां मिस्रा जी का अनुपा मौरा जी कभी आया है और मान बेंद्र इंद्र इंद्र ठीक है यदि कोई छात्र 700 के पुडांग से 420 नंबर हाफिल करता है तो परापतांग का परसेंटेज बताना है आईए मैं देखता हूं और आपको दिखाता हूं देखिए इसका एक सूत्र आप मान लीजिए परतिसद बराबर परापतांग को इंगलिस में आप टैंट मार ठीक है अपरापतांग 420 है और 100 कुडांग साथ डबल जीरो है एक सुनना से एक सुनना क्लियर एक सुनना से एक सुनना साथ से इनको काड़ दीजिए साथ च्छंग 42 जीरो साथ पर्सेंट जो बता रहा उसका साई है कितना है साथ पर्सेंट बहुत अच्छा से पढ़ाते हैं जी बहुत बहुत धन्यवाद जो आप लोग हमें समझ सक रहें कम से कि तो दुनिया वाले मुझे समझ से का है ना चलिए तो यह होगे सभी कर लिए इमानदारी से जूट नहीं बोलना जूट बोले कवा खट आये देखिए यह हो जाएगा ना तो अब क्या करना है कुछ एकाद उठिया उट्राई कर लीजिए एक और देख लीजिए अगर यह पुडांक 800 नंबर कर दिया जाए और यह चच्चा कोरोना के टाइम में गड़बडा गए और गड़बडाने के चक्कर में 680 नंबर पा गए और कोरोना बैच वाले वैसे ज्यादा नंबर पाए है आप बता यह कितना परसेंट आएगा कितना परसेंट आया का बोलिए देखिए मान वैसे ही रखना है जैसे जैसे आपने किया था सिर्फ आपको कल्कुलेशन आनी चाहिए थोड़ा सा बुद्धी दवड़ा यह दिमाग का घोड़ा दवड़ा यह अंसर पाईए मैं सर का नाम रोसन करूंगा बहुत अच्छा पांडे जी वेरी गुड अपी जैसे सिकारी तुम्हें खोज रहा था बाकि गदहिया गोल वालों को तो मेरा मन नहीं करता है इनको पढ़ाने का सची बता रहा हूं ममता सर्मा हम जो पढ़ाते हैं वह मुझे अच्छे से समझ में आ जाता है हमारी कोशिस भी तो यहीं होती है यह ठीक है पर आपतांग 680 है इन्टु हंड्रेड पुडांग था 800 एक जीरो से एक जीरो मतलब दूज दूज जीरो नीचे उपर से काट दिया अब 8 से इनको का आठ आठे चौशाठ आठ पंचे चालिस एक टीफाइब परसेंट है पच्छासी परसेंट आया समझ में अच्छा यह बात बताईए तो बात बताओ तुम जादों में मरते हो मैं नहीं पूछूंगा लाइक का नहीं कर रहे हूं इस बताओ कलास का नहीं लाइक कर रहे हो अप लोग भाई कभी जल्दी से कलास को लाइक करिए एक एक जब तक छातर लाइक नहीं करेगा मैं आगे नहीं बोलूँगा यह नहीं मैं कर दो को लाइक कर दो वाइक है नहीं लेगिदान है कुछ लोग दो बार करें तो भाई दो बार मत करिए एक ही बार करना है दो बार नहीं एक ही बार करना है हाइलाइट हो जाएगा अगर आप लाइक कर देंगे तो यह देखिए अलग तरह से है थोड़ा सा कि पॉइंट में नंबर पाया है आप बताइए लिए अ क्बताइए यह है कि पॉइंट में है चारसों पचाश समलों रर्ट पताइए है में कि कालस को पूरा अइंड अगर आपको सीखना है तो कलाश छोड़के नहीं जाना है सीखना है तो कलाश छोड़के नहीं जाना है प्रापतांग है 450.8 याद रहे इसको दसामलों में लगाना है इन्टू हंडेड रहे हंडेड कहां से आ गया हाँ ठीक है प्रापतांग 800 है कि यह आसानी से आ जाएगा कि साक्षी तिरपाठी ठीक है बहुत अच्छे आइए दो जीरो से दो जीरो कट जायाएगा इनका हिसाब इधर करेंगे हल कर लीजिए उपर एक दसामलों है तो नीचे एक जीरो आप बढ़ा सकते हो इनका कल्कुलेशन करिए यह दसामलों में आएगा जो भी आएगा सम्थिंग पॉइंट में आएगा अक्सर लोग 56.35 बोल रहे हैं एच अच्छा लोग एक चीज सुन ला इसको कभी भी 56.35 नहीं बोलना इसको 56.35 बोलेंगे 56.35 क्योंकि यह 35 नहीं है वास्तों में यह एक से भी कम है यह एक से भी कम है तो आप इसे 35 नहीं बोल सकते हैं यह थोड़ा कहूर सिखा दे रहा हूं यह इसको 56.35 परसेंट बोलना कहीं भी अगर कुछ बताना होगा इस तरह कर रहेगा तो यह मत बोलना कि हम 56.35 परसेंट पाए ठीक है इनको हल कैसे करेंगे देखिए 8 से कटेगा क्या यह आठ पंचे चालिस बचेगा पांच नहीं कटेगा यह सिदी सी बात है यह कटेगा नहीं दस हमलों में आएगा आप लोग हल कर लीजिए 56.35 सब बोल रहे हैं मैं भी यह लिख देता हूं जाने देजिए कौन फाल तुझा हमत ले हल करना है बस अब उसमें क्या बता हूं कल्कुलेशन ही तो करना था मंजीत यादो मंचीट जी आएगा कोशिस करना पड़ता है पढ़ना पड़ता है थोड़ा बहुत Adventure के आगे बढ़ते हैं अब ये टोपिक भी मुझे लगता है कि हो गया लेकिन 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 आए अईए आईए हम दर्लिए चलना चाहते वहां चलीए है पयो बताईय कि स संक्या आठ संक्या आठ जो है वह 64 का कितना परसेंट है पताइए जैसे माल लीजिए कि आपके पास 64 रूपय थे और हमने कहा कि बाबु बैया हमका आठ रूपय दैदा और आपने दे दिया थोड़ा दर्या दिली दिखाई तो यह बताइए कि कितना परसेंट दे दिया हमें बताइए बस तीने लोग बचे हैं अपकी 100 परसेंट कंपलीट हंड्रेड बच्चे कंपलीट होने में मातर तीन लोगों की कमी है आजाओ प्रभू कहीं से आजाओ आजाओ जूटाई सही पल भर के लिए कोई हमें आईए देखिए कुश्चन क्या है संख्या आठ चौशट का कितना परसेंट है सबसे पहला जबाब आया है मानबेन सिंग का साक्षी तिरपाठी का भी आ गया है और अनामिका कुमारी किरिफना सालिनी मिस्रा अंसर कैसे आया अंसर पैदल ही आया है को रोना लगा है गाड़ी बड़ी नहीं चल रही नहीं इसलिए कुछ तो लाइव दिख रहा है इसमें मैं कुछ ऐसा तो कर नहीं रहा हूं कि जो मैं छुपा ले रहा हूं चुप़े से लाइवी स्ट्रीमिंग की यही गड़बड़ी यह रुखती नहीं भी चीज़ एडेटिंग ओडेटिंग नहीं हो पाता है कि तेखिए कह रहा है कि संख्या जो आठ है वो 64 का कितना परसंट है हम यह मानते हैं कि आई प्राप्तांग है यह पूरांग निकालना है अभी मैंने सूत्र बताया था प्राप्तांग को सौ से गुडा करना है और पूरांग से भाग देना है कि तो करना था हम नहीं गरीबी है डास्टर नहीं आट एक कम आठ आठ थाई 64 कि तो कितना आ गया यह कि इसको भी हल कर लीजिए आप चार से काटेंगे पचीस आएगा चार दूना आठ फाइनल में 12.5 परसंट है यह नि 12.5 परसंट है इतना है साड़े 12 परसंट समझे हो ना काड़ आफ वर्स क्या कहें आप तरे पास सब्द नहीं आपकी तारीफ के लिए चल यह कर तक मंगा लूंगा मैं नहीं सब्द फिर आपकी तारीफ करूंगा आए अगला है कि संख्या 72 यह 728 का कितना परसंट है कि बताइए जल्दी बताइए रेजी बिसाल रोशनी कुमारी जिप्या संस्कृती सरी संसकारी गर्ल देखे इसमें बहुत अच्छे अच्छे नाम है संसकारी गर्ल ब्यूटीफुल गर्ल बैड बॉय और क्यूच क्रेजी क्यूट मतलब नामी बोलो ना तो आत्मा खुश हो जाती है दिल दुखी हो जाता है देखिए इसको भी वैसे ही करेंगे जो नंबर दिया है आपको उसको हंडेट से मल्टीपल पुडांग से भाग करेंगे साथ सो अठाइस चलिए कैसे होगा यह जरा सोचिए कलकुलेशन करना है अगर एक चीज करते हैं हम 720 करदेते तो आसान हो जाता यहाद सो बिस कर देते तो आसान हो जाता लेकिन हम आसान नहीं करने वाले हैं यह 728 हम इसको ऐसा ही रहने देंगे कोई बताएगा कोई उपाएं इसमें हां किसे कटेगा भाई है आठ से कट जाएगा ना तलिए आठ से ट्राइब करते हैं आठ ठाइंग आठ नौबहात्तर यह आठ नौबहात्तर आठीक कम आठ किया जाएगा 900 नौसों हाँ सभी है 91 भाग दे लीजिए फिर बताएए पहले का वीडियो देखे और हम तो ओल्ड हो गए अरे वा बतलब बियान गवन हम ओल्ड होईगे पहले कमाल है वह इसा ना करो अरे कल परसों में छहत पे गए थें लोग उस दिन लड़का का पतंग अटक गई थी वह अंकल जी वह पतंग दे दीजिए मुझे अंदर से तो अजीब राइब का लगा फिर हमारा यह दोस्त था करा रहे यार आप तो अंकल बन गए वह उमर हो गई है सायद अभी इनकी मम्मी की उमर से ज्यादा नहीं है फिर भी अंकल जी बोल रहे कि यह हो गया इसको भाग तो आप लोग कर लेंगे कितना आएगा भाई आई यह करी के दिखा देते हैं कि 991 का भाग करना है वन टाइम जाएगा अगर तो ज्यादा हो जाएगा मुझे लगता है यह फूरे पूरे में जाएगा 9 9اع़ चैसी कि इतना जाएगा और आपक्म 911 Dakar ले जाएंगे तो 910 ज्यादा तो नौ बार चैसे गटार तक Daar में से 9 गयot ए और यह इकत्ना बचा नो नोमें सी गया में उपर आप दस हम्लों बढ़ा लीजिए पॉइंट में जा रहा है ना चलिए दस हम्लों बढ़ाईए जिरो उतारी अब यह नौ बार नहीं जाएगा आठ पर जाएगा और आठीक कमाठ आठ नौ बार इसके आगे हम करेंगे भी नहीं सिर्फ दोई पॉइंट तक करेंगे 9.8 कि आएगा कि देखो कितना लंबा चोड़ा हो गया तक प्वितने लंबा चोड़ा हो गया नहीं है वो दिककत किसी को कोई परिसानी तो यह हो गया आपका पकुष्ला होगया चलो आगे इस बता बहिया एक कुश्चन है जरा दिल थामके सुनना अच्छे से हां पहले सभी बोली है हां सुन रहे हैं सुनिए कुश्चन सुनिए यह मैं पहले भी करवा चुका हूं लेकिन यह परिक्षा में पूछा गया इसलिए मैं इसे जब भी पढ़ाता हूं तब करवाता हूं क्योंकि यह लाइसेंसी हो गया है प्राइबेट नहीं रहा गया पेपर में आगया एक बर एक बिद्याले में 18% बालक चस्मा का परियोग करते हैं यह अप लोगों की दिब द्रिष्टी से हमें दिखता है लेकिन लगाते हैं आगे बोल लाइट जलती इसलिए एक बिद्याले में अठारा पर्सेंट बालक चस्मा का परियोग करते हैं ठीक है यदि बिद्याले में कुल 250 लड़के हों तो कितने बालक चस्मा परियोग करते हैं भाईया बताएए एक बिद्याले में अठारा पर्सेंट बालक चस्मा लगाते हैं तो अगर टोटल बिद्याले में 250 छात्र हैं तो कितने लोग चस्मा लगाते हैं भाई कि पताए देना अगर दिल करेगा तो कि एक और बता दीजिए इसी में कि अग्या कि इस संख्या में 20 पर्सेंट का मान पचास है कि प्राई करिये फटाफट फटाफट विकास सिंग बहुत अच्छे बहुत अच्छे सालनी सोनकर कि मान बेंद्र कि पर्सेंटेज कोन लगा रहा है पता नहीं कहां कहां से आ जाते हैं कि कोई चंद्रमा से भी आया है कि अंसर में पर्सेंटेज नहीं लगेगा बच्चा निकालना लड़का निकालना है हां मतलब निकालना नहीं मतलब आंसर लाना है कि इसका अंसर ऐसे लिखेंगे 45 पर्सेंटे लिख दोगे ना तो फिस सतका नास हो जाएगा गलत कि समझ रहे हो ना सभी अभी क्वारा समझ में ना कि किसी को कोई दिक्कत कोई परिसानी कोई हरानी नहीं आगे बढ़ा जाए चलिए तो मुझे लगता है कि आप लोग कर लेंगे 500 रूपय का 20 परसेंट वहीं होगा इतना 700 रूपय का 30 परसेंट होगा यह सवाल थोड़ा यहां पर लिखने लाइग नहीं अभी लिखूंगा दो टाइम लग जाएगा 120 को कितने परसेंट कम किया जाए कि 90 राजा यह बताइए यह सवाल है यह वही सवाल है लेकिन गुमा गुमा के 120 को कितना परसेंट कम करें कि 90 बचे कुछ लोग करें हमारा वाट्सअप गुरूप उनको मैं बहुत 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 बेलकम करता हूं और कमेंट बाक्स में मैं टेली गराम चैनल की लिंक दे रहा हूं बबुआ ठीक है भाया आप सभी वाट्सअप पे नहीं वाट्सप पे परिदी गराम चैनल का लिंक दे रहा हूं जोईन कर लीजिए ठीक है अंसर बताईए फिलाल मैं लिंक दे रहा हूं 108 कोई बता रहा है कोई 60 बता रहा है परीती आदो बता रही 45 परसेंट बता यह जल्दी करिए फटाफट देखिए वह कुश्चन जो बड़े वाले हैं उनको टाइपिंग करवाक लेकर आएंगे तब बताएंगे क्योंकि यहां लिखेंगे तो टाइम ज्यादा लग जाएगा बड़े कुश्चन को हम प्रिंट करवाके लाएंगे तब स्क्रीन कर लें देखिए सीधी सी बात यह हम कैसे करेंगे कि 120 को कितना परसंट कम कर दें कि 90 बचे हम माल लेते हैं कि 120 को कुछ परसंट कम कर दें कितना कुछ भी माल लो इसको करने का दो तरीका है पहला तरीका तो यह है कि 120 को कितना कम करें कि 90 बचे तो हमें पता है कि 30 कम करेंगे एक तरीका तो ये तीजित कम करेंगे तो चाहर आए कुतो-पर्सेंट है ये निकालने का तरीका है कि तीजय गुड़ा को양णी की तरीका कोड़े है कि बहूं है सभीत कि नहीं उचीजिए कि दैसे टॉद फाइगक नहीं इसलिए निए उतक भाई यह मत less ... कि एक जीरो से जीरो कट गया तीन से कटा तीन चोग बारा चार से काड़ दिया पचीस परसंट आएगा यह सब पचातर कहां से बता रहे हैं कि आरती कि 24 आ रहा है सालनी सोन कर यह कौन सा कुश्चन है अच्छा है पीछे हैं यह पलक मिस्रा ठीक है ओके हैं हो गया इतना डन देखे कुछ लोग डाश्टर के पीछे पड़ें एच अच्छा सुनू देश्टर ना पचास रूपयाग डाश्टर चार दिन में खराब हो जाता है पड़ा है इसको धूलो दूलो मिटाओ दस रूपयाग रूमाल ना तत महीना चल जाती है समझे रहो थोड़ा बुद्धी भी लगाओ कि सिस्टम ना करो चलो कि इतना हो गया ना इसमें कोई दिक्कत नहीं देखो मैं इनको क्या बताऊं मतलब का हुँ इनको कुछ गंदा बोल दूं तब भी नहीं अच्छा बोल दूं तब तो अच्छा है नहीं जाने दो चलो नोटिफिकेशन तो यूटूब दिया होगा हमें नोटिफिकेशन का थोड़ा सा प्रभाव कम मालूम चल रहा है उसको किनारे जाने देते हैं जल्दिक स से आप जबाब दीजिए विमलेश राज और समरीन नुमानी निहा पर्मा आसीज सिंग सपना राठोर और चंद्रेश ठीक है बहुत अच्छे सपना जी का कमेंट सबसे पहले आया है कुछ लोग मुह में घी जबा के वैटें दही जी से बोलते तो भाई वो लोग भी थोड़ा सा बोले मुह से बतलब मुह से भले ना बोले लेकिन कमेंट तो करें जो महेंदी लगा के बैठें वो ने करेंगे ठीक है आओ चलो जार बटा पांच को परसेंट में बदलना है आई ये बात करते हैं अकांचा गंगवार अनुपा मौर्या तोनी गुपता ठीक है कोई 80 परसेंट बता रहे हैं अमित सिंग यह दूसरे गरह से आये होंगे ठीक ईटने गलत ज्यसें पूजा कनोजिया जीवें यान ऱगलत है यह झा मेंठ लीखा है यहां जो परसेंटेज चिंश नहीं लगा रहा उसका भी गलत जो ऐसे सिरी लिख दिया न उसका भी गलत है जैसे बरात गई है दुलाहाग सिर्पे अगर उकुट उकुट नहीं लगाया हो तो दुलाहाग साइबाला मंतर नहीं समझ में आएगा कहीं दूसरे एक साथ होके रिकड़बड हो जाएगा समझ रहे हो तो थोड़ा अंतर जनाई पढ़ना चाहिए अंसर के जाए लेकिए तीन बटा पांच परसेंट नहीं नहीं परसेंट नहीं इसको बताए परसेंटे में बदलिए को सिस करिए चलिए हम बात करते आगे थोड़ा सा मिटाने वाला इसको ले लेते हैं अभीला साजी बिल्कुल बहुत अच्छे एनिवन और भी कोई भी पूछने का उद्दे से यह होता है कि लोग पुड़ा सा एक्टिव हो जाए और जो पहले बताएगा उनका नाम भी बोला जाएगा थोड़ा यह अच्छा लगेगा नेहा बर्मा सोनी गुपता अभिलास यादो अनुपम प्रजापती एस्टडी हंड्रेट है वेरी सो से गुड़ा करेंगे वांच से काटेंगे वही बीस आएगा बीजतियां ही साथ परसेंट आएगा इनका साथ आएगा उनका सही है जिनका कुछ और आरा उनका गलत है आईए हम बात करते हैं मुख्य मुद्धा पर भाई देखो प्रतिसत का मतलब यही होता है प्रतिधन करने लाएक अभी नहीं है आप कोई PhD नहीं करने कोई बहुत हाई लेबल की पढ़ाई कर नहीं रही है हम इसके उपर बात नहीं करने वाले हम यहीं से बात करेंगे कि इसको परसेंटेज को सव पर ही निखाला जाता है ठीक है जैसे उदारन के लिए अगर मैंने कहा कि 100 का 12 परसेंट तो बताओ कितना होगा कि इसको याद रखना है बस ठीक है और मैंने कहा कि 100 का साथ पर फेंट तो कितना होगा भाई बोलो सबसे पहला जबाब आया है सपना राठोर का और आसीश ठाकुर गलत है बच्चा तुम्हारा तो दूसरे नंबर पे हो लेकिन गलत है ठीक है नो का सेबंटीवन परसेंट कितना होगा ठीक है अनिल कुमार परजापती एस्टडी देखे सीधा सा फंडा यह है हंड्रेड पे जितना भी परसेंट बोलेंगे उसका मान उतना ही होगा तो का 12% 12 7% 7 75% 75% 71% तो कहोगे फिर इसका मतलब का है फिर बता काहे रहे हो बता रहा हूं मैं यह बताना चाहता हूं कि जो परतिसत है वो हमेशा तो पर ही निकाला जाता है ठीक है अब इसी करम में अगर हम थोड़ा सा आपको और आगे ले चलें अभी कोई रूल नहीं बता रहें अभी हम सिर्फ और सिर्फ आपको बेसिक बता रहें कि आप बेसिक कैसे समझेंगे इनका क्या वास्तों में फंडा क्या है वो बाकी मैं अभी मैत के रूल की बात नहीं कर रहा हूं अभी रूल की बात करेंगे बाद में थोड़ा सब्र बनाके रखिएगा और दुआएं करते रहिएगा क्योंकि दो देन से तबियत बड़ी गड़वर थी उमीद नहीं थी कि आज कलास चलेगी लेकिन आप सभी लाखों साथियों की इतनी बड़ी दुआ हैं न कि हम राज के पास सभी खीच लाएंगे यह जाने कितना होगा था कि पता ये दोसों का बाराः परसेंट कितना होगा ते पिकाई बिल्कुल टिटी में काम आएगा टिटी के लिए संजीओ निउनी बिल्कुल जब आप सही है ए चाचा लोग कुछ लोग पर फ्रेंटेज लगा के उत्तर दे रहे हैं बैया इसा ना करो ना ना इसका अंसर 24 आएगा सही है लेकिन सीवम जी परतिसत में नहीं आएगा अरे थोड़ा सा बुद्धी लगाओ अगर परसेंटेज का मान पूछा है अब ही वह एक्जांपल बताया कि अगर साधी में गए हो बराती में दुलाहा को मुकुट और उसका थोड़ा सालक होना चाहिए ना पनावट तब तो मालूम चलेगा यह बाकी सब बराती है और यह का कर रहे हैं यह सब के लगा दिये वैसे अब बताओ अब मुकुट लग सब्सक्राइब तर उसका अंसर 24 आयागा कि इसमें दो बार सव सामिल है लेकिन यहां पर्सेंट नहीं लगेगा पर्सेंट का चिन लगाओ के गलत है ने कि द्द कि यहाद रखना अगर इसके आपोजिट में तो वहां गलत हो जाता अ कि यह लोग कन्फ्यूज करने क्या बोलूं कि फिर लंबा हो जाएगा अभी बात में समझ में आगा देखते जाओ भी आएगा चलो ठीक है दो तो का बारा परसेंट चौबीस कैसे हुआ इनको बहुत बेसिक सीखना है मैं उनके लिए पढ़ा रहा हूँ अभी जिक तो यह सब आ रहा है उनसे निवेदन है थोड़ा रुके रहिए रुके रहिए देखे सातियों इसका चौबीस कैसे आया हमने आपको बताया कि सौका बारा परसेंट बारा सौका साथ परसेंट पमान उतना ही होगा उसी करम में हमने दो सो का पूछ लिया तो भाया दो सो का इफ लिए चौबीस आ गया क्योंकि इसमें सौ धन सौ है अजकल तो दो सो की नोट आ गई है तो दो सो की नोट में खुला करा लो तो सौ सो की मिल जाएगी ना जब एक सौ में बारा परसेंट बारा था तो दो सो में तो बारा धन बारा कर सकते हो ना चौबिस आएगा ना जब पीना किसी नियम के अभी मैंने कोई नियम नहीं बताया है समझने के लिए ठीक है समझ में आया राधा देवी आया समझ में अब सो का 75 परसेंट मैंने पूछा था बहिए इस बताओ सभी कि तीन सो का 75 परसेंट फिर कितना होगा चलो बिना किसी नियम के बताना है कि तीन सो का 75 परसेंट सबसे पहले कौन बताएगा योगे सिंग अनुपा मौर्या पताइए तीन सो का कि कुछ लोग बोलते हैं मैं बहुत धीरे बोलता हूं रुक रुक के बोलता हूं कुछ लोग बोलते हैं मैं बहुत तेज बोलता हूं कि देखो बाई कुछ लोग के चक्कर में अपने आपको नहीं बदल सकता हूं कि हमारी जो पहचान है ना हमारे इसी वजह से कि इसलिए हमें जैसे जानते हो ऐसे जानते रहूं अच्छा है कि मान्सू इसका सबसे पहला जबाब आया है वह सपना राठोर का वाई सपना जी बहुत अच्छे बदाई हो आपको और नवीन जी का भी दूसरे पर है अधीब का ने तीसरे नंबर पर पताया है लेकिन इनका भी बहुत अच्छा है वेरी गुड प्रकैस आप लोग इसको जानते हैं इसमें अभी कोई भी नीयम नहीं लगाएं अभी हमने कोई रूल नहीं लगाया इसमें मैत का उर्प की ये उनके लिए है इनको मैत में कुछ नहीं आता है वह सीथी सी बात है सो का 75% 75 होता है आपको याद है हमने पूछा 300 का 75% तो चचाओ भाई आओ 300 को हम 100 धन्सो कर सकते हैं बोलो हां कर सकते हैं न एक 100 का 75% का मान 75 है तुम्हें यादी है पहले से पुछे लोग तो रट लेते हैं इसका मान 75 है इसका 75 है जोड़ लो जिनको यह जोड़ना नहीं आ रहा ना उनके लिए एक आइडिया बताओं लेकिन यह थोड़ा उपर से उड़ रही होगी कहेंगे यह कई से काम करेगा हर जगा अब मैं रूल पे चल रहा हूं अब जिनको नहीं समझ में उनको भी आ जाए अब नियम पे चल रहा हूं ठीक है नियम पे चल रहा हूं सब समझ में आ जाएगा बिल्कुल टेंसन मतलेना आप अब आएगा अब तुपरिया तिरपार्थी जी गुडिबनी आईए नियम पे चलते हैं तो यहां पर दो चीजे मैं लिख रहा हूं पर्तिसत का मान के लिए पर्तिसत का मान के लिए ठीक है क्या करेंगे सौ से फाग करते हैं ठीक है इसे लिख लिजिए चाहे कोई बहुत बड़ी बात नहीं है दूसरा संख्या को पर्तिसत में बदलने के लिए में बदलने के लिए तो उसे गुड़ा करते हैं ठीक है ये दो बातें आपको याद रखनी है बस इनकी सारी बिमारी दूर हो जाएगी आज इस कलास में हम परसेंटेज को फिर से इसलिए पढ़ा रहे हैं कि सब क्लियर हो जाए अपने आपको ऊबर सकतने में मत रखना कि मुझे सब आता है कि परिक्ष्य में वह होग हो जिसको सब सबसेुडा करते है कि अब कोई मै कलाल नहीं इसको गलत काट दशिक है उसे पर एक धिव्या को फिर उस violation प्रश्या के लिए आपका PBR study में हम कौन सा बैच लें की बेसिक मैथ है इस समय 585 में है नीचे नंबर चल रहे हैं उन पर इंक्वारी करिए निबेदन है नीचे नंबर चल रहे हैं उन पर इंक्वारी करिए आई यह ठीक है समझ गए इसको पर्सेंटेज का मान ग्याद करने के लिए 100 से भाग करते हैं जैसे इसके लिए उदाहरण देखिए जैसे अगर मैंने कहा क्या कहा मैंने मैंने यह कहा भाग भयाओ का बोलूं कि ताट पर्सेंट का मान बताईए यह उपर वाले की तरह का कुश्चन है नीचे यहां देखो इसका उदाहरण देखिए जैसे अगर मैंने कहा कि साथ बटा पांच को प्रतिसत में बदलिए दोनमें अंतर समझना बस हम इनको जल्दी जल्दी खतम कर रहें अब इसमें ज्यादा देर लवाने वाले नहीं है को ओं तवियत बहुत अच्छी है आप लोगों की दुआएं बहुत काम की इसी भी डाक्टर से कई गुना आगए मैंने कोई दवाई नीखाई आप लोगों को बता दें दो दिन तक फीवर था काफी अच्छा फीवर था तेज था लेकिन मैंने कोई दवाई नीखाई एक वो भी जब लगा कि निपटने वाले हैं बहुत ज्यादा हो रहा है तब उसके बाद कुछ नीगा आए देखिए 60% का मान मैंने बताया कि 100 से भाग करेंगे आए इसको 100 से भाग करते हैं यह दो से काट दीजिए 2 3 6 2 5 10 3 बटा 5 इसका अंसर आएगा इसको प्रूब करके आप फिर यह ला सकते हो बोलो कितने लोग कर लेंगे अगर तीन बटा 5 को परसेंटेज में बदलना हो तो फिर से 60 परसेंट आएगा कि नहीं बोल यह क्या मुसीवत है कोई पकड के तो रखा नहीं फिर यह पान फाइब को यू कैंट चेंज इन परसेंटेज विल भी फाइंड शिक्टी परसेंट अरे इंगली संगली समय नहीं आउत भाया कभी कभी एक्टिंग कर लेते हैं कि यह साथ बटा पांच को परसेंट में बदल लिए कि मैंने लिखा है कि इनको सौसे गुड़ा करेंगे कर लीजिए कि कर देजिए पांच दून दस पाड़ा वाड़ा तो इतना तो आपको आना ही चाहिए लेकिन एक चीज याद रखना कि यहांपर पर्षेंटेज का चिन लगाना नहीं बोलना और यहांपर पर्षेंटेज का चिन भूलकर भी नहीं लगाना इक गलत हो जाये सब कुछ करने एक बार माटी हो जाएगा यह बात याद रखना समझ रहो ना तो दुलाद दुलहिन वाली कहानी बताया थे ना उसी को याद कर ले ना वस आ जाएगा चलो सबी को समझ मैं आज जल्दी से सेशन को लाइक करिए अब तुरंद करिए अब मैं इसके आगे बोलने वाला नहीं हूँ अब यह समझ लीजिए ना आपकी लिए मैं क्या क्या करता हूं इतनी कुर्बानी देता हूं एक बार सुरूरे में बताया था कि गल्फेंट पहले ही न बात में बताएंगे बीच बीच में बताते रहेंगे चलिए इसको लिखिए अभी बहुत से ऐसे अभी साथ ही है जिन्होंने नहीं किया लाइक कलास को जोनी आदो ठीक है अन्सू और कोई एनिवन चले फिर आगे बढ़े चलिए ठीक है बहुत अच्छे आ तो इसको मैं मिटाता हूं इस तरह के सारे कोश्चन आप लोग कर लेंगे अब मैं दूसरा नया तरीके का कोश्चन दूना आगे बढ़ों इसको टॉपिक खतम कर जाये ना इस पर बाद में एक्सरसाइज होता रहेगा एक्सरसाइज होता रहेगा बाद में आगे ठीक है पिछली कलास में भी यह सारे टॉपिक पढ़ाया हूँ थो ठीक है इसका मान बताइए चुकंजे इसका मान बताइए इनका मान,, बताइए इनका मान बताइए पूजा कनोजिया पूछ रहें दुलहान नहीं नराज है नहीं अभी नराज नहीं अभी बहुत खुश हो गया चलो ठीक है मिटाते हैं तो अब आगे क्या करना है अब हम आगे बढ़ेंगे कि पढ़ना क्या क्या है यह हो गया डन इस टॉपिक को हटाओ अप आप लोग ट्राइ करते रहो भई रंजना सिंग मिताली सिंग सुपरिया तिरपाथी बेद दंग एक मिनट देखने तो भई नहीं नाम भी गलत पढ़ लेंगे इनका नाम थोड़ा कठीन है यह कहीं से बनवाई है वह आई बेनकाता लक्षमी नाम है ना बेनकाता लक्षमी जी शाउथ इंडियन हुए करके अच्छा आप साउथ इंडियन है इसलिए नाम नहीं ले रहें नहीं सॉरी अब का नाम बोलता हूं हमारे लिए इस्ट बेस्ट नार्थ साउथ सा बराबर है भारत वासी जितने भी यह ना वह एक घर के हैं भारत एक घर आए चलिए बात करते हैं तो को कुछ गड़ बढ़ ना हो जाए है अब का नामे ले लों को फिर इसको बंद केके फैंक दें उधार ना पढ़ाएं नामे लें सबका जाओ आपकी इच्छा जाई सेओं हमारा कजात है नामे बोलें बैठ के हम तो भया यह हो गया आपका दो टॉपिक भिन को परतिसात में बदलना यह हो गया परतिसात को भ अब टॉपी किये होगा पहला क्या था अब तक हम लोगों ने पढ़ा भिन को परसेंट में बदलना उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा क्या पढ़ा भाई दुक मिंचव लिखने दो परतिसत को भिन में बदलना यह दोनों पढ़ लिया ना कि यह दोनों पढ़ लिया अब हम पढ़ेंगे दस अमलों को परतिसत में बदलना जरा समल के बताना पूछता हूं ठीक है पता यह 0.25 को परसेंट में बदल लिए चलिए ट्राइ करिए डेट रेडी पोसिस हमेशा करते रहिए आईए यह टॉपिक के बाद क्या पढ़ना है यह टॉपिक के बाद ज्यादा कुछ बचा है नहीं बस इतने था आई आपके किताब में देखे साथियों इसमें बहुत ही सिंपल सा तरीका है समझिये इसमें दसामलो भी लगा है और परसेंटेज में भी बदलना है तो इसमें दो बिमारी है थह पहले एक-एक इलाज करेंगे दोनों की दवाई एक साथ में देंगे तो न रोगी रहेगा न रोग, तो हमें रोगी को बचाना है, रोग को भगाना है, तो दोनों का साथ में नहीं एक-एक, पहले दसमलों हटाते हैं, तो दसमलों हटाएंगे, दो अंक पर दसमलों है, इसलिए हम इसे सौ से भाग करेंगे, दसमलों हट गया, क्योंकि हमें परस सव से गुड़ा करना है तो भाई यह सव से गुड़ा भी कर लो इनकी वी इच्छा पूरी हो जाए और यह आपस में दो जीरो से दो जीरो कैंसिल 25 पर फेंटेज आया है ना कितना आसान है थोड़ा बहुत मजा रही अंदर से कि नहीं है चलिए तो जीरो पॉइंट तीन पांच को पर फेंटेज में बदलिए बताइए वन पॉइंट टू फाइब को पर फेंटेज में बदलिए असनिया जी बताइए विताली सिंग कुछ लोगों का नाम बोल रहे हैं कुछ लोग नराज हो रहे हैं मैं सबका कमेंट देख रहा हूं बहुत से साथ ही मारे साथ जूड़े हैं चलो आगे बढ़ते हैं हो गया इतना तो इसे लिख लिजिए यह टॉपिक खतम करते आगे बढ़ाते हैं कि वैसे यह टॉपिक भी मैं लगवक खतमें कर चुका था कुछ चन सुनियेगा ध्यान से जो मैं बोल रहा हूं ध्यान से सुनियेगा कि मनोच के बगीचे में 1200 पेड़ हैं मनोच के बगीचे में 1200 हैं कि 12000 सीधा लिख लो 1200 क्या है पेड़ हैं वद्द ट्री है ठिक है पेड़ लिखा पड़े लिखा एं त्री कि इतना है 1200 है जिसमें से 35% आम के हैं वाकी सेस बचे हुए जो अन्य फलों के पेड़ है वो मान लो अम्रूद के हैं ठिक है अम्रूद के हैं तो यह बताओ तो या मुरूद के कितने पेड़ं को बतालेगा एक फलाने है में से किसी को लेलो सुपर्य いや þिरपाथी कुमान जान लो कि इनके बगी शाय कराओ किंप इसमें से 35 परसेंट मांगो मतलब अम्रूद है अम्रूद मतलब आप फलों करा राजा तो रानी तो बोलेंगे नहीं इंगलिस में का बोलते हैं भाई पता यह तो कितने आम्रूद के पेड़ हैं अरे कुछ तो बोलो अपना राठोर कह रहे हैं कि पांसो चालिस और नेहा बर्मा चार सो बीच देखिए कुछ लोग ऐसे भी है ना इसमें जिनको यहीं नहीं पता कि इसमें करना क्या है उनका मतलब यह है कि हम इसका बारा सो का 35 परसेंट बताए दें उत्तर हो जाएगा नहीं इसमें ना कनवा पकड़की खीचना है लेकिन अईसे इधर से नहीं अईसे करके यही से करके तो आई से खीचना है आईए बताते हैं चलिए देखिए सीधा सा बात है बारा सो का पहले 35 परसेंट निकालेंगे और जितना आएगा ना उसको बारा सो से घटा देंगे फिर जितना बचेगा ना वह अमरूद कपेड है क्योंकि 35 परसेंट जो आएगा वो तो आम वाला होगा इसको मैं करके बताऊंगा आईए सुनिए तो बारा सो 35 परसेंट का मतलब ऐसे बढ़ा चुका हूं दो जीरो से दो जीरो कैंसिल बारा का 35 में गुड़ा हो जायेगा बारा पंचे साथ हांसिल कितना आ गया छे और बारा तिया ही 36, 36, 42, 420 कुछ लोग इसी को उत्तर बता रहे थे अरे बैया चाचा दिदी इंकल अंती का है यह आम का पेड़ है 420 क्या है यह आम का पेड़ है लेकिन इसमें से 420 घटा लीजिए तो जो बचेगा वो अमरूद का पेड़ होगा सीधी सी बात है हमें घटाना नहीं आता थोड़ा जुगार सीख लीजिए माल लेते कि सन्योग बस अगर यह 400 होता तो 800 लेकिन बीस और कम है तो 700 कितना होगा असी होगा असी होगा ना तो 700 होगया बस यह 700 क्या है यह अमरूद का पेड़ है क्या है अमरूद का पेड़ है चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं इस तरह कि आप लोग कर लेंगे अच्छा एक बात बताईए अगर इसी में ऐसा कहतिया जाता इसमें से 35 परसेंट तो मैंगो है और इसमें दस परफेंट जो है वह केला है बनाना अब बताओ अमरूद कितना है अब बताओ कि कौन बता लेगा सबसे पहले पूजा कनो जिया थोड़ा पानी वनी डालो खोपड़ी पर ठंडा हो जाएगा बताओ अगर 35 परसेंट मैंगो और 10 परसेंट बनाना है तो अमरूद कितना होगा इसमें थोड़ा सा और दिमाख लगाना पड़े बस थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा से ही तो बहुत हो जाता है चलिए लगाए लिए तो सीधी सी बात है 35 परसेंट पर प्रफेंट यह 37 परसेंट और फिर दस परसेंट बनाना है इसका 10 परसेंट निकाल ना पूछा होता तो कुछ और करते हैं कि हमें सिर्फ अम्रूदगा निकालना है क्या करेंगे टोटल में से 10 परसंट गटाइब और भी कर लो कि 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 अगर बढ़ते हैं फिर कि नहीं समझ में आया अब को आया यह हो गया एक टॉपिक को कि अब परिच्शह में आ सकते हैं की द्हन परषेंट का मान पचास रूपया है तो जहां का मान बताइए उन थे लिगता हो बढ़रे पास कि इसी धन का कितुन परकरेंट यहां कि रूप जो देखनेंदो हाँ 10% का मान 50 रूपया है तो बताओ वो कितना रूपया है जिसका 50 रूपया 10 परसेंट है पताइए अकांछा गंगवार समरीन पताइए जबाब दीजिए फटाफट किसी धन के 10 परसेंट का मान 50 रूपया है तो वो धन कितना रूपया है भाई इनको मैं मिटा दे रहा हूं जो जो मैंने पढ़ाया सब मिटा दे रहा हूं कोई देखने नपाए चलो माँसां पूल जिनकों देखना ही है थोड़ा वीडियो पीछे करके देखने लूपया में इस नहीं परसेंटेज में नहीं आखा फ़हली बात तो यह कुछ एशाव है जिनका बुद्धिये नहीं काम जिबाए उप किका आंसर 5 कि पर्फ्रंटेज में नहीं आएगा यही नहीं पता है कि अपताना की तरह वेलक सबस्याओ के इनको कि कहीं जाना है यह नहीं पता मैय की पार्टी में साध्रेम की मैप्ने चले जाओगे लोग फूसे का को रहेंगे त क्या करेंगे यह कूसी आएंगे है तो उत्तर में पहले यह तो देखो बताना क्या है ऐस एका इस लाइस है को इसका 10 कमान पॉक्राइञ तो वह कितना है यह 5 बता रहा कौना इस Bl自己 आएए देखे, मान लीजिए कि वह राफी क्या है, X, हमने माना क्या है X रुपए है, ठीक है, तो यक्स का 10% हम क्या करेंगे, 1 लेंगे कितना है 50, हमें पता ही नहीं क्या था तो हमने X मान लिया, यह माना गया, वाना और 80 क्या है यक्स रुपया है तो यक्स गुड़ा 10 पर्सेंटेज के चिन हटाएंगे 100 से भाग करेंगे यह 50 ऐसे ही रहेगा हम आया समझ में क्यों भाई सही जा रहा नहीं है एक 0 से एक 0 कट दो यक्स बटा 10 बराबर 50 यक्स बराबर कितना है 500 यानि वह रासी 500 रुपया है जिसका 10 पर्सेंट का मान पचास कुछ लोग सोच रहे होंगे गलत वालत बताज नहीं रहा है पुत्तर की जाच भी कर सकते हो आप आप इसके आंसर की जाच भी कर सकते हो ये गलत है कि सही है आओ चलो 500 का 10 पर्सेंट निकाल लेते हैं इधर आजाओ 500 का 10 पर्सेंट ये सिखाया तो हूँ ना सब तो 500 गुड़ा 10 पटा 100 दो जीरो से दो जीरो कार्ट दो फिर पचास आ गया ना मतलब आसमान से गिरे खजूर पर टक गए यहां जो किया तो एक आंसर आया इसको ले करके फिर से कुईश्चन आ गया इसका मतलब सही था ना रंजना सिंग का चाहती हो बला कर दें यही अंतिम इच्छा है आपकी लिख लिजिए समझ में आया ना अच्छा एक और बताईए अब की बार हर कोई बताए चलो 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 फटा फट बताओ कोई ऐसा एमाउंट है जिसके 10% का मान यह इतना है कितना इतना है इतना यह वाई रुक जा 550 रूपे है आप बताओ कोई ऐसा एमाउंट है पूर आसी ज्याद कीजिए जिसके 10% का मान 550 रुपे है पूश्चन सुन लीजिए वो रासी ग्याद कीजिए वो एमाउंट ग्याद कीजिए वो रुपेया ग्याद कीजिए जिसका 10% मात्र 10% 550 रुपेया के बराबर है तो बताओ वो आखिर कितना रुपेया रहा होगा सुपरिया तिरपाथी का आ रहा पच्पंसव रुपया अद्नेहा मिसरा कभी इतना ही आ रहा है और अकंछा कभी कुछ नकल वकल कर लिया इन लोगों ने कम मिलके आजकल तो सब एक थी बता दिया ना यह कहते हैं नहीं एक भेड़ कोई में कूद गई तो सब कूद गई यह बोले यह तो सच है कि दुनिया हमेसा भीड वाले रास्ते पर ही जाती है यह बिल्कुल यह कि भीण हमेशा सही रास्ते पर जाती हो इसलिए अपना रास्ता खुछ चुनिए भीण वाले पर मत जाईए किस तब लोग जा रहे हैं इसलिए हम भी जा रहे हैं अखिर तुम जा क्यों रहे हो यह बताओ बस कि अचकल ऐसे होता अंदोलनों में तरना पर दर्शन हो गयरा होता है जो सरकार को गाली देते हैं एक लोग गरिया रहे सब गरिया एंगी कायं गरिया रहे हमें ने पता वो लोग गरिया रहे तो थोड़ा बुद्धी लगाई अपने पास से भी इसमें हम सपोर्ड नहीं कर का न विरोध कर रहें बात बता रहें है तो 10% कमान 550 है तो वह एमाउंट क्या है हमें नहीं पता हमने मान लिया कि वह ए है ठीक है हमने मान लिया उराशी क्या है तो एक दस पर्सेंट निकालना है तो एक दस पर्सेंट कितना है पांसो पचास है हमने मान लिया उराशी ए है तो एक यह दस नीचे सो नहीं जा रहा नहीं है एक जीरो से जीरो कड दिया ना यह बटादस है पराबर यह पांसो पचास यह बराबर यह पांसो पचास तो था ही तिरश्या गुड़ा हो जाएगा इतना तो आप जानबे रहे हो इतना तो जानते हो लिख लिजिए फटापट हो गया डन आगे बढ़ें चलिए तो यह सब चीज आप लोग कर लेंगे किसी गाओं की जन संक्या 5000 से बढ़ करके 555 हो जाती है तो जन संक्या में कितने परसेंटेज की बृद्धी हुई है बताईए यह कौन सी मुसीबत आई बताईए बटापट सभी बताईए आईए जन संक्या आज का लागडाउन में कुछ जादा बढ़िए आप लोग को पता है ना चलिए बताईए 5000 थी कितना थी 5000 और यह बढ़ करके हो गई 5500 तो आप बताईए कि कितना परसेंट की वृद्धी हुई है जब आप दीजिए आई यह बात करते हैं सबसे पहले तो यह देखिए कि आखिर यह बढ़ा कितना है तो भाईया 5000 और यह 1500 यानि बढ़ा है कुल मिला के 500 कितना बढ़ा है 500 या यह बढ़ा है कि जो 500 है वह 5000 का कितना परसेंट है जो ला पाउन्सों है वह 5000 का कितना परसेंट है कम्रीन का बहूत अच्छे बेरि गूड लूunda तर presented चलो हमने मान लियाे पर्सेंट है ऐब यह भी होगा यह Anand 2000 principal मैंने वाना है कितने का 5000 गोड़े एपरसनट पराबर 500 500 क्यों अफे चलेगा ना ऐसे हो सकता है कि नहीं कि वह सकता है ना चलो करके देखते हैं ऐसे जुगार लगता है कि नहीं अबने मान लिया एपर्षेंट है तो एपान यह हो जाएगा 100 बराबर 500 बटे पांच यह तो गड़ बड़ हो गया कहीं से यह तो कहीं से गड़ बड़ हो गया एक मिनट एक मिनट अच्छा यह 5000 था यह 500 यह यहां पर यह पूर था जहीं आप फोट यहां ठीकत को घंच यह जींग कर जायंगًगे जाएगा कि यहां पर यदा साया जबिकत्ना अ परसंट समझ में आना सभी को कोई दिक्कत नहीं किसी को निताली सिंग जी बिल्कुल सही है बहुत अच्छे रंजना सिंग बेरी गूड अमित जी बहुत अच्छे भाई देखो आप लोग कलास को लाइक नहीं कर रहे हो इसी वज़ा से हंड्रेड से ज्यादा बच्चे नहीं होते हैं यह बहुत दुख की बात होती हैं अंदर से आतमा बहुत दुखी होती हैं पुकार भी रहता बिमार भी रहते हैं किसी भी तरह फे हीलते डोलते हैं माल आ इस तरह से आप लोग इस प्रकार के सारे कोश्चन कर लेंगे यसको कोई इंक्वारी करना नीचे नंबर है उस पे संपर्क करेछे नंबर है और यह फोन सब हमारे पाहएं इनको हमें साइलेंट करना पड़ेगा काटकर के नहीं तो यह वहीने संपर करने लगें एक मिनट भाई एक मिनट लिए अब आप लोग तुनिए कुछ और कि इतना हो गया कि यह बताइए पचास जो है संख्या कि पचास कि यह बारा सो का कितना पर्थसत है पटाइए संख्या पचास बारा सो का कितना पर्थसत है जल्दी बताइए फटा फट आगे बढ़े जलने जल्दी से मैं बताता हूं कि अ कि इनको भीगों कि मिटाना पड़ता है फिर पोचना पड़ता है ठंडी गमाईना लिखता नहीं तंक्या पचास बारा सो का कितना पर्थसंट है जनीमन ट्राइए कोई वेढ़ीं। और छे सो बता रहा है पता नहीं कहां से गिरेये भी गोवारा सो का कितना पर्थेंट है हम मानते हैं कि याख्स परफन्ट है कि वारह सोखा है यक्स परफन्ट हम मान लेते हैं हैं और 50 जैन सोच रहे हैं कि वारह सोखा मैं 50 परफशन रहा हूं तो इनकी बुद्धिया उल्टा नहीं चलती सिद्धा चलती है तो यह बारह सो का यक्स पर्फिंटेज हटेगा सो से भाग हो जाएगा तो जीरो से दो जीरो कट जाएगा तो का का मतलब होता है गुड़ा है तो कर लो पचास यह कर लेते हैं तो यक्स बराबर कि पचास बटे बारा हुए इसको पहले तो आप इतने से काट सकते हो दो से तो इसे कटेगा उसके बाद दुबारा कटेगा नहीं तो दो से मत काटो इसे इसे डारेक्टली बारा से भाग करो आफान रहेगा भाग करके बताओ कितना आएगा और हाँ एक चीज और इतना भी आएगा ना उसे हम फिर से परमाडित करेंगे कि वो सही ये गलत प्रेंसर नहीं लेना तो पचास बटे बारा आईए भाग करके देखते हैं यह बारा चोक अनतालिस प्टाने पाया दो उपर दसमलों बढ़ा के जीरो उतारा तो बारा एक कम बारा प्टाने पाया आठ जीरो बारा चंग बहात्तर आठ यानि 4.16 पर फेंट आया सम्थिंग ले जाएं तो हमाज में आया ना यानि हम कह सकते हैं कि जो बारा सो है उसका 4.16 परसेंट पचास है लेकिन यह 100 परसेंट सही नहीं है क्योंकि यह भाग पूरी तरह से कटा नहीं है अभी और जा रहा है फिर जीरो उतारेंगे 4.666 सम्थिंग जाएगा बार बार जाएगा इसे जाएगा ना तो क्या होगा यह आप इसे सेबन परसेंट लिख सकतो एक बात में अगर बोले हैं से तीन अंक में तो यह ज्यादा सही माना जाएगा ठीक है अब आईए हम आपको बात बताते हैं आगे अगर आप इसका 1200 का 4.167 परसेंट निकालने तो कितना आता है पचास के लगभग आ रहा कि निकालके देखो पचास आ जाएगा निकालके देखना ठीक है पचास के लगभग में एकदम आ जाएगा थोड़ा कुछ पॉइंट का चाहिए डिफ्रेंस है नहीं तो आ जाएग इसका मतलब यह सही है अभी को समझ में आया ना आया समझ में करना यह बहुत गजब लगा बिल्कुल गजब लगेगा बहुत कुछ सीखने को मिल गया होगा जो लोगोंने पूरा कलास देखा होगा वो परफेंटेज का सारे कंसेप्ट सीख गये होंगे चाहिए आप SSE का परिक्षा देंगे रेलवे का देंगे कोई भी परिक्षा देना है परतिसत के सारे इंप्वाटन जो बेसिक निव है ना मैंने सब करवा दिया इसमें तो डिये लिए यह टॉपिक उनीका है लेकिन यह सब के लिए है ठीक है एक और बताईए अच्छा इसी में अगर मैं ऐसे बोल दूं संख्या 40 जो है वह बारा सो का कितना प्रत्रत है यह तो बड़ा आसान है क्योंकि सिधा-फिधा कट जाये गए इसको बताओ भाई अभी बहुत पीछे चल रही हो आप कि कोशिस करते रही है कोई बात नहीं बहुत अच्छे साथियों बहुत अच्छे बेरी गुड अच्छा लगता है काफी आप लोग ट्राइक कर रहे हो इसका अंसर आप लोग बता देना आगे बढ़ते हैं कि 120 को कि तो पिछले बार बताया था कि बताइए को इस्चन एक और बताईए भिप्यातिवारी अच्छेहा बर्मा रंजना सिंग पताईए कि 150 को कितना परफिंट कम करें कि 80 बचे यानि कुष्चन आपसे यह घुमा के पूछ रहा है दीधा नहीं पूछ रहा है आपसे पूछ रहा है लेकिन घुमा के पूछ कि इसको करने का दो तरीका है कि एक मिलन मिसरा है बहुत तड़प रहें विचा रहें नीचे नंबर चल रहा है बोल रहा हूं बाबू उसी पर संपर कर लो और हमारी कलासें इस समय आफ्लाइन नहीं है कुरोना टाइम में सब बंध है लेकिन यह मार्चट पढ़ाय जा रह रहें एन 150 को कितना परिशत कम करें इसको करने का पहला तरिका यह है है कि हमें यह पता है बुर्फियंट सथ नहीं हमें परफेंट सत्तर है एक तो यह कुश्चन बन सकता है एक कुश्चन ऐसे भी बन सकता है कि कितना परसेंट कम करें आप इस पे लिख सकते हो माना एक सपरसेंट कम करें और एक सपरसेंट घटा के भी बराबर उतना कर सकते हो दोनों तरीके से कर सकते हो कि आप लोग तो हम इसी तरीके से कर लेंगे आप यहां पर समझ लो मानलो हम ऐसे करते हैं तो कि 150 का पानते हैं कि कि यक्स परफिंट कितना है 70 हैं कि अब इसे मैं कराऊंगा नहीं हराई फंदार आऊंप पूरा आप लोग करोंगे इसको करके यक्स का मान निकालके अपना उत्तर निकालके रख लो पर अब कर लोगे नहीं किसी को कोई मुसीबत कोई परसानी नहीं ना सभी कर लेंगे चलि कि आज आपका यह पर्सेंटेज का ध्याय भी खतम हो गया हूं कि समलो वाला टॉपिक हम ले करके चले थे वह भी होई गया है थोड़ा सा और बता देते हैं यह बताईए कि 0.015 कि पर्सेंटेज में बताईए कितना आएगा जब आतीजिये फटाफट कितना आएगा देखिए जो लोग आफलाइन कलास के लिए परिसान है देखो भाई अगर सिर्फ पढ़ने का उद्देश से है तो आनलाइन ठीक है पाकि अगर मिलना उलना है थोड़ा मौज मस्ती करना है थोड़ा देखना दिखाना है तो फिर कि यार होगे टाइम ज्यादा लगेगा मेक अपकड़ा लगता मूह दुलना ना ना न बसका किराया टेक्सी किराया इसाब अलग से लगता है टाइम अलग से परबाद होता है एक बार जो पढ़ाया गया पढ़ाया तुबारा कोई टीचर जल्दी रिविजन करवाएगा दुबारा पढ़ने पाओगे आफ लाइन में क्या है तो बेरे सो के उठेवा माची भिन बिनाती है भले लेकिन बैठ के पढ़ने कोई दिक्कत नहीं है ना कोई देखने वाला है ना कोई दिखाने वाला है को टेंसन नहीं है एक बार कलास खतम हो गई को ऐइसन क्या देख्यें को तुम को नहीं समझ में आ रहा है कोई सर्माने की बात भी नहीं है अब कलास में ना समझ में आया तुस्तों लोग के सामने इसको खड़े होगे कई से पूछोगे बताव कई से पूछोगे लोग कहेंगा रे इतना चोटा नहीं आ रहा है इनको आल लाइन बेहतर है आप लाइन से है ना इसका मान आप लोग बता लेंगे पर्षेंटेज में बदलना है सबसे पहले आप दस हमलो हटाओगे एक हजार से भाग करोगे क्योंकि तीनंग पर दस हमलो है पर्षेंटेज में बदलना था इसलिए 100 से गुड़ा करोगे दस हमलो में आएगा ना है यह है चाहित इसे और आगे हल कर लो थोड़ा और छोटा हो जाएगा बाकि दस हमलो में आएगा इस तरह 15 पर्षेंट नहीं आएगा 15 पर्षेंट नहीं है इसे आप इतना और भी कर सकते हो 15 पटा दस पर्षेंट इसे कार्ट पीट लो पांत यह पंदरा पांदून दस आप तीन बटा दूई पर्षेंट लिख सकते हो भिन के रूप में रहेगा वह दस हमलो डारेक्ट है बस दोनों में से कुछ भी लिख सक इसे साफसो। में ना weekend हो विख समाज में आया है आपको के दिटा क्या होता है आपको बना मोबाइल या नहीं है वह मोबाईल डेटा हो या एक्चुली जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ थोड़ा अलग होगा इस क्लास को पूरा अंडे तक देखिएगा आपका चैप्टर नंबर एट है डीले डैनी की बीटी सी का फर्स समेश्टर का जो मैथमेटिक से स्पेसल रूप से उनके लिए जिसमें आप लोग पढ़ें से आफिर एक को समझेंगे आखिर यह अवरगी गर्णकड़ा क्या होता है कि डेटा क्या होता है डेटा का मूत मित होता है में आपका नाम मोबाइल नंबर आपके बारे में परस्टनल इंफॉरमेशन ये आपका परक्षम डेटा है इसमें क्या कह रहा है आप यहां पर पढ़ पा रहे होंगे लेकिन हम आपको सुरू से लेचलेंगे और वहां से दिखाएंगे देखिए डेटा यानि की आँकड़ा यह होता क्या है दैनिक समचार पत्र पत्रिकाओं विग्यापन सूचना तंत्र रेडियो दुरदर्शन आदी से बिबिन परकार की सूचनाएं हमें मिलती रहती हैं कुछ संख्यात्मक सूचनाएं होती हैं जिनें हम डेटा कहते हैं या आंकड़े कहते हैं मतलब आप कुछ नहीं समझ भाए तो इस उधारन से आप समझ जाएंगे आप मौसम के बारे में खबरें सुनते हैं कि बीते सो मार को आई तेजान दी पानी में दस लोगों को अपनी जान से हाथ दोना पड़ा इसमें जो दस लोगों की संख्या है ये एक डेटा है अभी करोना काल की महामारी में लाखों लोग मौत की गाल में समा रहे थे वो सरकार के लिए एक मात्र डेटा हो रहे थे बस और कुछ नहीं लेकिन किसी की फैमली के लिए वो पूरी काइनात होते थे उनकी क्या बोलते हैं मतलब पूरी जिन्दगी कि इनकी कुछ विशेस्ता होती रिएटा गी इन्हें आप अच्छे से समझ सकते हो लिखा है ना आकणों की विशेस्ता हैं या देखो कहते हो कि यह मीडिया जो है बिक चुका है अगर मैं गलत बोल रहा हूं तो माफी चाहता हूं आप जाके सोसल मीडिया पर देख लो कमेंट देख लो न्यूज जो चैनल देखें उन चैनल का कमेंट जाके देखो लोगों ने का से भर-भर के गालीया दिया है तो ऐसा क्यों क्यों कि डेटा की विसेशता है आप पढ़ो ध्यान से पहला आपके स्क्रेट पर हैं आंकडे किसी निश्चित उद्देस से ही एकत्रित किया जाते हैं जैसे माल लेते हैं कि सरकार आपने सुना होगा भी कुछ दिन पहले खबार आई थी सरकार ने क्या किया था भारतियों के जो भी देखना हाथ में जाएगा फराडो अलब करेंगी जैसे बैंक यहां पर जाके पढ़ सकते हैं वह इस उद्देस से उपयोग करते हैं यहां पर देखिए इस स्क्रिन पर दिख रहा है आंकडे के वल साधन परस्थत करते हैं निश्कर्स नहीं जैसे यहां पर आप देखो ज पचीफ लोग मारे गए इन में 25 लोगों का अंकड़ा है लेकिन वह पचीज लोग किस तरह से मारे गए हैं वहाँ के नीचे कुचल कर मारे गए फिर वहां में घसीट कर मारे गए या फिर अतधिक गंबीर चोट लगने के बाद मारे गई असपश्ट नहीं है कहने का मतलब य देटा में की कैसे क्यों हो गया मुख एडलाइन एक प्रकार से होती है बस आगे देखिए सभी आंकड़े 100% सही नहीं होते हैं यदि अनुसंधान करता की भावना पच्छपात बुढ़ हो तो यह डेटा जो है आंकड़े जो है वह गलत भी सावीत हो सकते हैं जैसे आपने गलत निकलती है क्योंकि उसमें क्या होता है डेटा में हेर फेर किया जाता है अगर अनुसंधान करता की भावना पच्छपात बुढ़ होती है तब मीडिया वाले सरकार के पक्छ में अगर खबरे दिखाते हैं तो सरकार की बढ़ाई करते हैं भले जनता कि ऐसी पैसी हो र अगर उसकी भावना पच्छपात पुढ़ होती है तो उन आंकडों में हेर फेर की जा सकती है उन्हें गलत भी किया जा सकता है इसका यह मतलब है उदारण आप यहां से देख सकते हो जैसा कि मैंने आप यह आपको बताया कि वरतमान समय में मुक्धारा की मीडिया को देख करता है कमेंट करके बताइएगा क्या यह बाते सही हैं की गलत हैं सबके लिए किसी पार्टी अब इसके लिए नहीं है तो एक्चुली मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं क्योंकि अक्टूबर 2021 में जब यह वीडियो रिकार्ड हो रहा है उस समय महांगाई एकदम चरम पर है पि की बात हो गई तो पिछली सरकार में अगर 65 रुपय पेट्रोल होता था तो लोग धर ना देते थे आकर के लेकिन हम लोग जो कहते ना अगर वो क्या बोलते हैं उसे गुलामी सहने की आदत अगर हो गई है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है ऐसे भी समझ दो थोड़ा सा अगर इंसान को थोड़ा सा दर्द होता है तो वो चिलाता है रोता है लेकिन कभी-कभी दर्द बहुत ज़्यादा होता है तो आदमी की आवाज नहीं निकलती है तो उसी तरह से इस समय जो है यह मायंगाई कुछ ज़्यादा हो गई है फिलहाल आगे बढ़ते हैं यह एक करेगा तो क्यों करेगा सुचना के लिए ही करेगा अगला देखिए यह डेटा की मैं विस्थेस्ता दिखा रहा हूं अगर आप स्क्रिन पर देख पा रहे हो तो पूरा किंड तक देखिए जाई यह गने वीच में आंकडों में गड़ती सुदता का भी अभाव होता है जै इसे जो है मोटा मोटा एक परकार से बातें की जाती है जहां पर बारा जा तीन सुदता के रूप में जो है पूरी तरह से सुदत नहीं होता है जो लोग कहीं से डेटा एक अत्रत करते हैं अब हम पढ़ेंगे कि आंकडों के सुरोत क्या है अखिर ये डेटा हमें कहां कहां से मिल सकता है इसके बारे में अध्यन करते हैं लेकिन कलास को आपको इंड तक देखना है कहीं जाना नहीं है चाहिँ हूं यहीं आपके पास में एक हमाने आपको स्क्रेण दिखानां ज्यादा जरूरी इस वज़ा से मैं आपको इसेखरन दीखाढे ठीके आगे बढ़ाओ चाहिए अब प्र पेज पेज़ कहां कहां सी मिल सकते हैं हं ऑंकडों के मुखे पकार के दो सरोत होते है यह एक होता है प्रात्मी सुरत दूसरा होता है यह होता है जैसे आप इस सरकार छायरी करती है कोई परकार का देश या को प्रकार का नियम देश में हम building करती है तो वह प्राथ्मिक डेटा शुरोथ लोगों को उपलेफ़कराति है कहने का मतलब यह कि वह डेटा मुखहधार की मीडिया को बताती है यह टीबी चे tiers वालों को बताती है तो वह लोग क्या करते है जनता तक पहुचाते हैं लेकिन उन टीवी चैनलों से या आखबार से मालीजी हमने खबर सुना हमने पढ़ा और पढ़ोसी में किसी को नहीं पता है कि कल से नोट बंदी लागू होने वाली है जो जा के बता दिये सबसे कल से नोट बंद हो रहा है जो रखेयो जाजा definitely मतलब समझ रहा है जो मैंने आंकड़े दिये उसको को mm battle बंद ने को बताया लेकिन मुझसे सरकार ने तो बताया नहीं था फोन करके कि भाई पीवीयार इस्टडी वाले बता दो सबसे क्योंकि सरकार ने तो मुख धार की मीडिया से बताया था तो जो मीडिया वो प्राथमिक डेटा सुरोत है ठीक है अदलब जिसको पहली बार उर्जानकारी मिली उसक कि अपने विचार हैं जिनको ने पीट्य फाइल बनाया है मतलब हमारे अधूतियक शरोत क्या होते हैं ऐसे आकड़े जो किसी परकासित या फिर आ परकासित साथनों दोराइक अत्रेद किया जाते हैं वो दूथियक सरोत काला आते हैं जैसे मैंने आप आपको बताया कुछ लोग वीडियो बनाते हैं आपने देखा होगा यूटूब पर समचार पत्रों की कटिंग करके कि हाँ भाई भानी खबर निकली है तो वह जो आप खबर देखते हो वह दूतियक डेटा स्रोथ है पहला नहीं है पहला तो वह पेपर है जिसकी उन्होंने कटिंग लिया है यहा समचार पत्र में पढ़ता है कि बोड की परिक्षा है मार्च महीने में सुरू हो रही है और वो रमेज को बताता है तो रमेज को मिली यह सूचना आर्था था आंकड़े के लिए आंकड़ा पराप्त करने का जो दूतियक स्रोथ है वो मोहन होगा यहां से आप एक बार फिर कर रहा है यह खबर जोूँ है प्रकासिद कामरे है ठीख है और इसकी खबर कि शनकारी तो डार्ण संकार ने उसमें बता नहीं था बढ़ हो रहा बता दो या पेपर होने वाला आगे देखिए प्रात्मी कांक रात करने के साधन क्या होते हैं? प्रात्मी कांक लिए केसी कापर कानया और प्याद कर ने सबसे हैं? पहला व्क्तिकत परयचैन जार परियोग जाला करते हैं? यह प्रात्मिक डेटा हुआ फिर मने इस खाबर को निकाला फैलाया कि राथ में दही खाना बड़ा नुकसान दायक है लेकिन मुझे मिली कैसे मैंने परियोग किया एक दिन में खा लिया कट और एक बल्टी दही और रात में लगे कपड करने तो क्या हुआ मुझे असास तो दूसरा प्रशनावली अनुसूची या ने विधी द्वारा यह वी एक प्रकार से मात वुड़ विधी यह प्रात्मिक डेटा पराप्त करने की यहां पर आप ध्यान देना आप लोग कुछ सोच रहे होंगे हमारे बारे में कि इसब क्या हो रहा है इसलिए बीच वीच मे और अब प्रणावली अनुसूची या नविधी द्वारा बतलब प्राथमिक डेटा लेने का और भी संसादाने जैसे आप लिखा अनुसूची या नविधी द्वारा जैसे माली जीए कि परधान मंत्री जी का मोधी जी का इंटर्विव हुआ कि आप आम काड़ कर खाते हैं या चूस कर खाते हैं तो भाई मोधी जी के साच्छाकार से एक परकार से एक खबर निकली कि मोधी जी आम को चूस कर खाते हैं तो यह क्या हुआ यह प्राथमिक डेटा मिल गया ना किसको मिला नुजवालों को मिला किस से मिला मोधी जी के सा क्या बात कर रहे हैं नियुज में सर्च कर लेना गूगल पर मिल जाएगा बहुत पहले की बात है यह इंटर्व्य हुआ था माने नियमोदी जी का इस लिए मैं ऐसी बाते बता रहा हूं तुद्यक आंकड़ों का साधन है प्रकासित शुरूद या अप्रकासित शुरूद ठ ठीक है दूत्यक डेटा यहां दोनों जगा से लिए जा सकते हैं अगला है अवर्गिक्रित आंकड़े अंग्रूप्ड डाटा अंग्रूप्ड डाटा का मतलब क्या होता है ऐसे अबयवस्तित आंकड़े जिनको देखकर तुरंत ही कोई निसकर्ष निकालना संभव नहीं ह सकता है कि मतलब इनका क्या सिस्टम है आक समझ रहे हो ना बहुत परकार की सुच पहते हैं हमें अे युज जिसे मानने चुना यह होता है यह जो आपके लोगों से संबन्दित है चुना होता है होट पड़ता है हर एक बूद पर उसके बात थाथ स्वाद होट बंद हो जात कौन जीत गया कौन हार गया क्यों उक्यों आंकड़े तो मिल गये हैं तो नवाजोमने को में पड़ां नेकौ उपड़ा ने को में पड़ा वी तो क्या करेंगे जब मिर्ण कि मत गड़ना होगी तो सबी अलगलग कि जाएंगे वालों का यह समंज वती पार्टी का है कंग्रेश पार्टी का है मतलब समझ रहे हैं उनको वर्गी क्रित किया जाएगा उन आकड़ों को उन ओटों को एक सिस्टम से रखा जाएगा कि भाई फलानी पार्टी को इतना मिला फलानी को इतना फलानी को इतना लेकिन जिस दिन ओट पड़ा उतिन सब एक कमकी चड़ी है जिने बोलते हैं कि छोटी सी बड़ी चीजे देश की राजनीती से चलती है अरे नियम कानून राजनीती ही लोग बनाते हैं बढ़े लिखे लोग अगर राजनीती से दूर रहेंगे न तो सिच्छा कि ऐसला ही यह वाट लगाते रहेंगे पड़ लोग अगर आंगे आप लोगों को भी करें कि आपको कि बमार बनाएं कि कोई भी चीज करना चाहिए लेकिन इक लिमिट में थानी चाहिए आगे बढ़ते नहीं तो बात ज्यादा हो जाएगी आपकोड़ों के बारे में आप समझ गए अवर्गी क्रित आखड़े जैसे मैंने वोट वाला बताया दूसरा पढ़ाई बाले में देख लो किसी परिक्षा में बढ़ने वाले राखो चात्रों में से कितने शात्रों ने 50 परसंट से अधिक अंग हासिल किये हैं यांकड़ा हमें सिर्फ चात्रों की संक्य आजानकर तूरंत नहीं निकाला जा सकता है हमारे द्वारा जब तक कि हम सभी पत्रों के प्रात्रों को का धिर सही करनेते हैं भड़ने आप लोग कि आ हम आपको लेकर करकर चलेंगे फिरूं के बारे में चर्चा करेंगे आप Hamburg को भूए तो यह प्लिटोग्राफ क्या है कैसे बनाते हैं इसको बारे में हम आपको डिश्केल में दिखाएंगे देखिए कि पिक्तोग्राफ किसी बारंबारता सारडी के अनुसार बनाया जाता है इस प्रकार के आलेखों में वर गंतराल समान होते हैं उन्हें यक्स अक्ष पर अंकित करते हैं यक्स अक्ष और वाई अच्ष भी में दिखा दूँगा टॉन्ट वरी पहले आप इसको समझ लेजी परते एक वर्ग अंतराल पर एक आयत बनाते हैं जिसका शेतरफल उस वर्ग की बारंबारता को परदर्शित करता है पहले वर्ग अंतराल को यक्स अक्ष पर लेते हैं और उसे एक बुझा मान कर एक ऐसा आयत बनाते हैं जिसकी उचाई संगत बारंबारता के बराबर होती है उसके निकट ही यक्स अक्ष पर दूसरा वर्ग अंतराल लिया जाता है और उसके उपर दूसरी वर्ग की संगत बारंबारता के बराबर लंबाई का दूसरा आयत बनाते हैं यह कहानी आपको तब समझ में आएगी जब हम आपको फिगर बना के दिखाएंगे तब ठीक है? समझ रहे हैं आप लोग? देखिए और अभी समझे इसमें कुछ इंपॉर्टन चीज है इस परकार जितने भी वर्ग अंतराल होते हैं उतने ही आयत एक दूसरे से सटेवे बना दिये जाते हैं इस परकार के आले को ही पिक्टोग्राफ या आयत गराफ कहा जाता है यह सारी कहानी आपको समझ में नहीं आई मुझे पता है यह समझ में आपको तब आएगी जब हम आपको इसको बना के तूसरे हमारे साथ इसकी आजाईए अभी तक आपने किताबी वहां साथ ही वह पढ़ लिया है पिक्टोग्राफ क्या होता है कैसे बनाते हैं अब हम किताबी वहां साथ को किनारे रखते हुए अब वहा अब हकीकत में आपको पिक्टोग्राफ बना के दिखाते हैं जैसा कि अभी आपने पढ़ा पिक्टोग्राफ बनाने के लिए हमें वर्गांतर और बारमबार्था की अवसकता होती है तो वो हमें दिया है बीना इसके आहम पिक्टोग्राफ नहीं बना सकते। जान दीजिए पिक्टोग्राफ या आयत ग्राफ जो होता है वो कैसे बनाते हैं समझिए। यहां पर आपको वर्गांतर दिया है दिख रहा होगा जीरो से दस तक दस से बीस तक वीस से तक आप देखो इन में तस दस का गयब है। तो हम सबसे पहले अभी जैसा की पढ़े हैं यक्स अक्ष और वायक्ष की बारे में। अब मैत में पढ़े होंगे इस तरह से होता है बीच में। इस जो रिख चाहितिजवाली होती है और जंटनल वाली साथी बोलते हैं इंधर साइड शाश्ट यक्स 10 अक्ष बोलते हैं इधर साइड यक्स 10 अक्ष्बूूद अपने कारति यद पढ़ा को नाइम सहको झाले इन आयत को यह एक पिक्टोग्राफ को खडा किया जाते हैं। इने हमें किनारे से सुरू करते हैं, कहां से ही रह वाल्ili अस्थान से मतलब यह बिलानगें की स सब्सक्राइब इमाणा होता है। पहिमाना का मतलब जैसेemieने ने यहां पर ले लिया है रिज़ली सकते हैं जो भी वह लुक्षते एक बार्णबारत्य बराबर दस छोटे खाने से फेधे यहां पर बारन डाइस है न प्रतुए यह नहीं हो है in बिना इस केस, समझे भी आप इची, पैसे, पहला वर गांतर जीरो से दस तक है ना, अगर यहाँ पर हम गिंती लिखे हैं मुझे, जीरो यहीं से सुल्फ होगा ना, यक सक्ष का जीरो यहीं होगा ना, जीरो से दस तक मतलब यह मानलो यहां तक है, लेकिन यह क्या होगा ऐसे जीरो से उपर को बढ़ता जाएगा, आप कहां तक जाएगा यह, जीरो से दस वाले का जो लिमिट है वो भारंबारता दस तक है, इधर वाली क्या है बारंबारता ही, यह लिखी होनी चाहिए, यहां पर नहीं, मैं आपको इसको लिख के दिखा देता हूँ, आप लिख लो हो, तो इसकी लिमिट दस तक है, तो यह हम दस तक ले जाएंगे, यानि हम इस लाग के मिख, यह हमारा बन गया कौन सा, पहला बन गया, जीरो से दस तक वाला, जीरो से बीस तक वाला क्या करेंगी, यह जीरो से दस तक हो गया, इस पर आप चाहो तो ऐसे बना लो, यहां प रहेगा आपर लिखा ना एक वर्गां तस वर्गां तर बराबर दस उड़ेगा यह कहां तक जाएगा जसे बीस तक वाला केवल नौ तक जाएगा क्योंकि नौ तक है तो हम नौ से इस परेंगे अगला आप देखो बीस से तीस तक वाला बारा तक जाएगा यहां से नहीं किचे का बगल वाले कही एक अस्तंब यह कामन लेगा इसी अगला आप समझते चलो चालीस से पचांश तक वाला साथ तक है तो साथ तक मतलब यह किसी के सामपर हम क्या लिख देंगे अगे देखते जाओ पचांश से साथ तक वाला साथ तक है इसकी तरफ जो भी इतना दिया गया आप ठीक है आप लोग ले लिए अगर इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन है तो बताईए चल्दी करिए अभी कुछ सिस्टम में सेटिंग चल रही है इसको मैं बना देता हूं तो फिर और भी कलासे आपको मिलेंगे ऐसे बेतरी इन से बेतरी आप बना लीजिए समझ गए ना है जैसे समय हो सकता है रहरा कि वेज़स प्रकान कर लेंगे इसमें कोई बताई चलें इस पी लिए विडियो को टच करकर अगला देखिए दंड आरेक या बार ग्राफ द्यान देना ये दंड आरेक क्या होता है बार ग्राफ दंड आरेक के लिए ग्राफ पेपर पर दो ऐसी रेखाई खीचते हैं जहां पर हमारा करसर चल रहा है हाँ पर देखो लिखा है न जो एक दूसरे को समकोन पर काटती है ज देखते चलिए चयृतीज经 सगति वहाओं के दीए गए मानों को मानों संकत निर्दार्ट करते एंधर इस् Norm के लिंगे वाहरंबाता की उछाई बराबर होती है इसके बार गहां उ apart जएकश माना लगें एक holiday इसके बारे में आपको दिकाते हैं इस Kids पर तब आपको बहतर समझ में आएगा ठीक है तो इसक्रिन पर आजाओ सभी फिर मैं आपको दिखाता हूँ इसकी क्या है पूरी कहानी बने रही है हमारे साथ देखिए अब इसका एक जामपल आपके सामने पीछ आपको इन्य ध्यान से देखना और बनाना है कि वर्स 2005 में किसान की जो उपज है उसका भीबरन दिया गया है इसमें इस किसान को फसल में गेहूं इसकी पैदावार कुंटल में हुई थी 50 कुंटल यहां पे कुंटल में है यह 15 कुंटल अभी आपके अलग-अलग काटेगरी की फसले हैं ध्यान दीजिएगा हम लोगों को क्या करना वाईया का ग्राफ बनाना है दंडारेक बनाना है कैसे बनाएंगे एक बार सुलो ग्राफ पेपर पर समकोंड बनाती हुई दो रेखाएं कीचे दो रेखा बनाते हुए जा रही हूँ चलो भाईया के वाई सीधा सीधा खीची कंदानी का यह मैंने क्या किया यह दो रेखाएं खीच दिया जो कि एक दूसरे को समकोंड पर काट रही है कि समकोंड मतलब इस पर बंदानब्बे उसके बाद कि चाहे तो नाम लिखतो अगर लिखना लिखो इसके बाद पिर क्या करना है रेखा इस वाली पर कुछ न लिखो तब यह आएगा नहीं तो नहीं नापर लिखलो लिख्ट अब नाम लिखो गे तब ही समझ में आएगा रेखा क्या क्या खीचा मैंने ऑल्यक्स और वाई खीचा समकोंड बनाती हुई अब रेखा जो व्यक्स है इस पर कोई एक पंभाना मनेंगे कि देंगे अ Anda और मैं लेटा हूँ ल्गवागए एक सेंटीमिटर अंजाद के आ इसारी नाम प्सकुन. जैसे पहला हो गया गया हूं ध्यान दीजिए यह गया हूं अगला क्या जो तो समझते चलना तो चलना बराबर बराबर दूरी पर लिखना ज्यादा कम नहीं पर ती लहन और दलहन क्या है अगला क्या है दलहन एक समझना इधर साइड में क्या करना भाईया इंधर साइड में तुमें कुछ करना है यहां पर पैदावार जो है कुंटल में यहां पर चाहिए लिक लो हमने में है पचास है थी सैंप अपन्दरा है आप देखो जो अधिकतम है वह पचास है अधिकतम पचास करना है यहां पर आप चाहें तो पैमाना लिख लो आपमाना में क्या करोगे भाईया पांच कुंटल बराबर एक सेंटीमीटर मान लो या आधा सेंटीमीटर मान लो हम मान लेते हैं इधर साइड में दिखा है ना यहां पर अमलिक सकता है पैमाना मतलब एक मानक लेते हैं तो पांच कुंटल बराबर 0.5 सेंटीमीटर यानि पांच कुंटल को हम आधा है तो ऐसे थिती में हमारा कुछ ऐसे ही बने गई है जिए जीरो रहेगा यहां पर 5 आपर यह दस ऐसे ऐसे इनको हम लिखते जाएंगे अधस फिर फंदरा बाई पांच ही मैंने माना है तो यह पांच दस पंदरा रहेगा भी इस नहीं आएगा डारेक्ट आइसे कहां तक लिखना हमें आइसे हमें लिखना 50 तक लिखना तो इसमें जगा तो पास बहुत कम है लिकिन अम इसी में अज़ेस्ट करेंगे फुरा 50 तक लिखना अब आपको क्लियर दिख रहा होगा हमने पर पैमाना भी थोड़ा पर चेंजिंग किया है आप मनें कुंटल को एक सेंटीमेटर माना है यह पांच कुंटल करोगे क्योंकि पांच का गयब है सब्सक्राइब यह पांच कुंटल उइस क्ल में दे लिए लिए 5 तक んथाती रहता कि यह उंखा कहा तक जाएगा कि पचास तर आज इसमें और जो अभी आपने देखा था पिक्टोग्राफ उसमें अंतर है यह अंतर है जो पिक्टोग्राफ की लाइन होती थी वह इसी से 30 होई होती आपने गवर किया होगा अगर जैसे गेहूं आला है तो जो आला बनाने के सिर्फ इसथेां Tucson टे मतलब इस लाइन में हमारे दो आयात बन जात उать कि मझेहें आसे अ जात्त है बतलो लाइने एक, दो, तीने लाइन में बन जाता, लेकिन इसमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, इसका सब कुछ अलग अलग रहेगा, समझते चलना भी, यह बन गया इसका, उसके बाद जव आला, जव का 35 गह रहा है, 35 यह यहीं कहीं तक जाएगा, यह अपना स्वतंत्र इसका इदंड रहेगा, इसका नामी इदंड आरेक, यह अपना अलग रहेगा, यह अलग रहेगा, तो अच्छा लगने के लिए बाद में कलर्फुल करेंगे, अब हमारे पास बहुंचे, आप लोग कर लेना, तो कलर्फुल कर दिया जाता है, अगर कलर्फुल नहीं करोग है, जिससे यह अच्छा लगें, ठीक है, समझ रहो ना, किसी तरह से आप चनावाला कर लो, चनावाला पचीस ही है, यह यहां कहीं बन जाएगा पचीस, ना, रस्ते में, अगला अगर देखो तिलहन दलहन में, तो भईया एक तीस है, तीस मतलब इससे तो बढ़ा हो जाए किसी को कोई परसानी नहीं होना चाहिए, कि आपका क्या-क्या बन गया, इसे आपको कलरफुल कर लेना अच्छे सितार्ग में, मैं नहीं कर रहा हूँ, यह आपका दंड आरेक है, क्या है यह दंड आलेक, आलेक यह बोलते हैं, आप समझ रहे ना, क्या बोलते हैं इसे, दं आरेक है, दंड आरेक यह बार गराफ भी बोलते हैं, यह बोलते हैं, यह थोड़ा सा समझने वाला है, आप कहोगे थोड़ा कठी नहीं है, थोड़ा दिमाग ज्यादा लगाता है इसमें, बस बाकी कोई दिक्कत नहीं है, इनके हम बहुत सारे एक्जांपल करवा देंगे, अब ही आगे जब कोर्स खतम हो जाएगा, तो आप और अच्छे से कलियर हो जाएगा, अगर थोड़ा कम समझ में है, तो आप वीडियो को फिर से देख लेजिए सुरूच, वीडियो को आप फिर से देख लेंगे, तो कहानी तो नहीं समझ में आएगी, जो मैंने कहानी बत जितना लिमिट दिया होगा इधर, पैदावार दिया है, बारंबारता दिया है, प्रापतांग दिया है, बच्चों की संख्या दिया है, कुछ भी दिया है, उनको क्या करोगा, अब इधर साइड में लिखोगे, और फिर उनी के आखार के बराबर जैसे कि उनका 50 तक था त पाई ग्राफ, इसके पहले आपने दंड आरेक टोग्राफ यह सब पढ़ा है, नहीं पढ़ा तो कमेंट करिए, हम बता देंगे, तो पहले हम आपको किताबी परिभासा दिखाएंगे, उसके बारे में कुछ समझेंगे आप, उसके बाद फिर हम आपको बोर्ड पे उसके करवा देंगे, आज ज्यादा कुछ नहीं होगा, लेकिन आप कांसेट शिख जाएंगे, आज की सकास में ठीक है, देखिए, चलिए हम चलते हैं फूस पाईल पे, आपको दिखाते हैं, आपको बिंडो स्क्रीन पे ले चलेंगे, आप भागी है अगा नहीं है, चलिए स्क् स्क्रीन पे दिख रहा है, मैंने बहुत बड़ा बड़ा टाइप करवाया है, इसमें कुछ सब्दों की जो गलतियां होंगी, उन्हें मैं स्क्रीन पे बता दूँगा, आप समझ लीजिएगा, क्योंकि टाइपिंग माश्टर हमारे अभी थोड़ा कच्चा है, बच्चा न बनाने के लिए सबसे पहले एक बृत खींचा जाता है, यह सब आप सुन लीजिए, बाद में मैं बना के आपको दिखा दूँगा, पहले सुन लीजिए, समझ लीजिए, अगर आप चाहें तो स्क्रीन साट भी ले लीजिए, इस बृत को देखो, यही मैं बोला कच्चा न यहाँ पर ब्रिज की जगा बृत है, बृत मतलब सरकल, यह सब दोस्ध्यान से समझो, यह बृत है, इस बृत को त्रिजिखंडों में भी भाजित करते हैं, मतलब डिवाइड करते हैं, जिनके छेतरफल रूपित किये जाने वाले आकड़ों के समानुपाती हो, आकड़ा म केंदर के जो बना चेतरफल होता एरिया उसका समानुपाती होता है, इसलिए केंदर ओपर बने कोण 360 हंस को निम्नलिकित सुत्र की साहता से समानुपाती भागों में विभाजित करके संगत चेतरफल वारे तरे जिखंड प्राप्त कर लेते हैं, या करते हैं, यह फर्मूल यानि 360 को संगत बारंबार्ता से गुड़ा करके बारंबार्ता योग से भाग कर देना है, यह आपका क्या है फर्मूला है, एक कुश्चन आपके स्क्रिन पर दिख रहा है, इस कुश्चन को हम हल करवाएंगे अभी बोर्ड पर लाकर के आपको पहले कुश्चन आप समझ लीजिए फिर हम हल करते हैं, तीक है, कहता है, गाउं में 1500 पुरुस हैं, 1500 महिलाएं हैं, मतलब मेल फीमेल दोनों पराबर हैं, भाई अगर आकड़ा गड़बड हो गया तो गड़बड हैं, आगे कहता है, इसमें 1000 बच्चे भी हैं, इन आकड़ों को पाई गराफ दोरा प यहां पर ब्यक्ति नहीं, बृत मतलब सरकल, ध्यादर रहे यहां पर आपक्या लिखेंगे बृत, जहां पर हमारा यह चलना कर सर, अब अपनी इच्छान उसार बृत्त की कोई भी तरिज्जा मान कर एक बृत्त बना देते हैं मतलब बृत्त कोई भी तरिज्जा ले लेंगे और तरिज्जा से का करेंगे गान और बनालेंगे इसको करने के बाद क्या करते हैं पृत्त की कोई एक तृजज़ा को पर देते हैं और त्रिज़ा से प्रारम्ब करके चांदी की सहायता से यहां पर चांदा रहेगा, चांदा जानतो जिसे कोण ओड बनाते हैं, चांदे की सहायता से वृत्त के आप एच्छी कोणों के त्रिजेखंड वो में भी भाजित कर लेते हैं, देखे इसमें तीन सब्द की गलती हैं, मिली टाइपिंग कि आप उसे समझ गया होंगे, सही कर लीजिए, यहां पर चांदी और चांदनी की बात नहीं हो रही है, देद पढ़ाई से दूर अट जाओगे, यहां पर आपको चांदा लिखना है, तो चलिए, अब हम आपको करके दिखाते हैं, यह परिभासा आपको नहीं समझ में आई होगी, लेकिन हम जो अब हल करेंग कि वह आपको बेहतर समझ में आएगा, क्योंकि यही तो समझना है, यह तो गड़तीय परिभासा थी, मैंने एक फर्ज निभाया आपको दिखाया, क्विश्चन आप देख गए हो, एक गाओं में पंदरा सो बुरुस हैं, पंदरा सो मयलाएं हैं, एक हजार बच्चे हैं, कि अमें आकड़ों को पाइगराफ के द्वारा दिखाना से तो हमें क्या करना है में पाइगराफ बनाना है, और एक जार्ड बनाना , मैं जार्ड नहीं दिखो प्द पूल संक्या क्या और तन जिखण के āन दिख को आ लिको गे तिरिखण के कौड तो बना लो बहिए का मतलब कितने पद हैं पहला क्या है पद नाम क्या है पुरुस इस इनका एक पद है कि संख्या पंदरा सो है पंदरा सो बने अभी आपको एक फार्मूला बताया आपने पीछी देखा होगा वीडियो बैक करके क्या बताया था कि तीन सो साट से गुड़ा करेंगे और इसको किसे मल्टिपल करेंगे अरे वही कुल जो संख्या है न कि बारंबरता योग से भाग द्रा सो ही तो है कितना है टोटल कितना है चार हजार है अभी आपने देखा कुल जन सारण कर लेंगे दो जीरो से दो जीरो काट दो उपर टो यह कट गया अधा जी यह राज़ा है दिख रहा है ना बंदर चक्क नबबब हां फिल नो फंदरतिया पैसालीस नो हो जाये वह इसलिए यह ऐसा हुआ इतना है एक सो पैटी संस कि एक बार में काट सकतो यहां भी थोड़ा वहां कर लिए एक लाइन और बढ़ गया अगला क्या है महिला कि यान देना लेडी फाइस्ट वाले इधर देखो इसको थोड़ा सा हम नीचे लिखेंगे जुगार से आप चाहो तो पूरा नीचे लिख सकते हो थोड़ा कि जगा नहीं है पुरसों की लाइन में लेडी इसको बगल हो जाना चाहिए मतलब अलग लग लाइन लगेगी तो अच्छा रहा है तो दोनों दिखेंगे इनमें भी वैसे ही करेंगे 360 इनकी संख्या कितनी है 1500 यह भी किसी से कम नहीं पॉपॉलेशन 4000 है तो भी वैसे ही हल करना है तो मुझे बराबर आ जाएंगे हां बराबर आएंगे से बात है आज की जमने में पीछे कहा है बराबर है तो बराबर ही आएगा इकट जाएगा इनो जीरो काट लो इनको हम एके बार में हल कर देते हैं किसी तरह से आप इसको भी कर सकते थे कोई बात नहीं महिलाएं पुरुस की बात हो गई तो पिर नहां पर महिलाएं और पुरुस हो वहां बच्चे नहों ऐसा होई नहीं सकते है तो क्या करेंगे इनको भी ऐसे कर देंगे इनके तीन जीरो चार सब काट दो कि इतना आ रहा है इन जीरो कट गया न अब्बे डिग्री आएगा लेकिन नब्बे डिग्री कैसे आएगा आएगा आप सोच यह तीन जीरो यहां पर एक जीरो नहीं कटेगा जो इसका काट दिये लबबस है यह नहीं कटेगा यह तीन सो स्टार्ट रहेगा चार से काटेंगे तो यह नौ आ जाएगा और यह जीरो इसके बगल वाला बचेगा न एक इनब्बे आ जाएगा इसको आप लिख लिजिए बस आपको एक ग्राफ बनाना है बस सीधा मतलब में जो पाई ग्राफ है इन्हीं एंगल का आपको यूज करना यह मेन है यह जो कोण मैंने निकाले ना इन्हीं को रखना एक पाई ग्राफ बनाना है जल्दी से आप इसे लिखिए या फिर स्क्रीन साट लीजिए मैं थोड़ा सा कपड़ा अपड़ा विगो लेता हूं मिटाने के लिए दिखा दू अगर आप कहो तो नेकिन मैं बेज्जेति काय करवाऊं दिखा दू जल्दी से फटाफट हो गया चल वही आप क्या करेंगे इसी पर हमें बनाना है वरित्ति पाग्राफ आप लिख लिए होंगे तो वीडियो को फुड़ा सबाइक करिए देखिए इसकी जो कहानी आप हिंदी में पढ़ते हो वह समझ के बाहर रहे हैं पुझे खुद नहीं समझ में आता उसकी कहानी हां लेकिन जो मैं यहां करवा रहा हूं न बहुत मज़ेदार है तो कोई दिख्कार तो एक सरकल बना लो सीधी कोई बना नहीं हो लिख बनी गया तर योग मात्रे और कुछ मत समझना चलो बंदो जा भाई क्लियर अब क्या करेंगे देखिए दो कोण आये थे तीन कोण आये थे 135 अंस का आया था 135 का आया था बचवन कनब्बे आया था यहीं आपको इस पर दिखाना है जैसे जैसे अभी मैंने पिछले पूरा सिस्टम बताया था ना वैसे ही करना है पर फिर मैं दिखा दूं इसक कि देखिए मैरा पाई गराफ को बनाने के लिए सेले एक ब्रित्त खीचा जाता है और मैंने ब्रित्त को बना लिया खीच है इस ब्रित्त को ऐसे त्रिचेंडों में विभाजित करते हैं जिसका शेद्रफल ने रूपी जाने वाले आकणों के समान उपाती हों मतलब इनको को बांट देना अलग अलग ठीक है जैसे तीन भाग में इनको भी भाजित करना है क्योंकि आपने देखा महिलाएं पुरुस और बच्चे हैं उसके बाद क्या कहता है क्योंकि तरिज्य खंड का केंदर पर बने कौण का रमान उपाती होता है इसले केंदर ओपर बने कौण जो है वो यहां पर देखो दिया गया है यह सूत्र लगाना है आप सभी जानी रहो उसके बाद अगर आप ध्यान से देखिए कैसे बनाते कैसे अपनी इच्छानुसार बृत की कोई भी तरिज्या मान कर एक बृत बना लेते हैं फिर उसके उपर दिये गया सूत्र द्वार लेकिन आपको नहीं ले गया था क्या इसकर भी इसके पहले जो मैं पढ़ा रहा है जाने तो आप सुन तो लिए ना मुझी कोई देख रहे थे क्या साइध आप लोग लेकिन आप लोग सुन लिए ना पीछे बैक करके देख लो मैं दिखा दिया हूँ सब ठीक है तो कोई भी इसकी एक आग को इससे मिला देते हैं इससे बाकी कुछ करना कोई निकालने के पर जानदाह रख करके आप हैं पैर बनाते हैं धाल द इसके मिला दिखा दिया है आधा बोलते हैं मैं प्रोट्रेक्टर एकोड़िय को द्रोटर बहरु है ठीक है इसको जो आप फिगर में देख रहे हो चित्र में इस पर रख करके एक सो पैटी संस का कॉन एकदम साइड में दिखाता हूं शाय ऐसे रखोंगे और अधर वाला शाय नहीं का रहा हैं एक सो फैसे उख क्यार कि सीधा बनता спас जानते हो यह थोड़ा पीछे को लटकेगा ना यह उपर वाला जो एंगल है यह क्या बन जाएगा एक सुपर हमें एक सोप्राइटिक इधर साइड में भी बनाना है यह इधर साइड को तुछ अफला चकरा है पीछी वाला एक सीधा फिद्धर नब्बे बनेगा इसा यह अलग अलग आकार में आप दिखा दीजी आप थोड़ा थोड़ा रंगीन कर देना जिससे अच्छा लगे अलग अलग तरह तीनों खाने होने केक ही जाए है यह आपका हो गया अलग तरह से वाप ऐसे कैसे कर देने आप ता बहुत पाइगराफ हो गया कोई वीडाउट है पाइगराफ के द्वारा बना हुआ यह एक आपका कमपलेट सलूशन जो ट्राई करेगा उसी का कुछ होने वाला है क्योंकि लाहरों से डर कर नौका पार नहीं होती और कोशित करने वालों की कभी पार नहीं हुआ है आईए बात करतें आगे तो आज कुछ गले में भी प्रॉब्लम है आप मैं सूस कर रहे होंगे साथियों इसका मान तो मैं आपको बताऊंगा टॉपिक आज का पहले उसको भी बता देता हूं एक और बता दीजिए एक और बता दीजिए वन अपान फाइब को 32 में बदलिए अगर वन अपान फाइ कि आज का टोपिक क्या है इधर साइड में लिख देता हूं ब्रॉपिक क्या है यह पहले से लिखा रहेना चाहिए था आज अध्याय 9 कि अध्याय 9 में आप पढ़ेंगे सजातिये B जातिये B जजवणितीये बेंजकों का बोध कि मिला कि आप ये जान लीजिए कि सजातिये पद, विजातिये पद, यानि like terms और unlike terms ये मुख्य रूप से हम पहले समझेंगे, unlike, यहाँ like और unlike का मतलब कुछ अलाग है, जो हिंदी लिखा है उसी से, ठीक है, इसमें सबसे पहला जबाब दिया है जो, उनका नाम है, मैं जरूर बोलूँगा, जो सही तरीके से बताएं, उनका नाम नितिन बर्मा है, वैसे तो दिपेंद ने बताया, लेकिन इनका गलत है तरीका थोड़ा सा, पूजा मिसरा जी आपका भी सही है, नायतिक बिमलेस और सुपरिया तिरपाथी की गुड़ इबनिंग, चलिए, हटाना है तो हमेशा सौ से भाग करते हैं, तो हम इसे 20 अपान 100 करेंगे बस, यही इसका अंसर है, इसे कार्ट पीड दीजिए जो कटे, तो एक बटा 5 आएगा, इसको ऐसे ही छोड़ देंगे इसी 10 में, इसको परसेंटेज में चेंज करना है, तो प्यारे साथी मैंने बताया था, परसेंटेज में बदलने के लिए आपको 100 से मल्टीपल करना होता है, यह कार्ट दीजिए, जो अंसर आएगा, इसमें परसेंटेज का चिन जरूर लगाना, अगर नहीं लगाएंगे, तो वैसे होगा, जैसे किसी साथी की बारात तो जा रही, लेकिन दुलाहा नहीं जा र समझे लेएं, साजातीय बीजातीय प्द क्या होते हैं, इसमें से कौन-कौन इसे जानता है, आप जानते हैं कि नहीं, देखिये, आजधीय मुझे ज़्दा हिंदी तो नहीं आती, किसी केम बुराई और बढ़ाई नहीं करेंगे जाती धर्म का बहुत बढ़ा है क्यों है क्यों कि चुनाओ है आप को यह बात कहें वहाँ ले जा रहे हो पढ़ाई वाली बात है राजनीती कहें कर रहे हो देखो बैया राजनीती से देश चलता है कानून बनते हैं सिस्टम चलता है राजनीती नहीं करोगे तो महा मुर्ख हो पुरा नहीं मनना करनी चाहिए ठीक है तो सजाती है क्यों बता रहा हूं सुनिए यहां पर जाती धर्म के आधार पे लोग ओड़ देते हैं मंदिर मस्ज है वह बात अलग की है उसको छोड़िए तो सजातीय का मतलब समान जाती है जैसे यादों है तो वह सब यादो यादो कहते हैं सुने नहीं हो अगर यादों है तो अखलेस की पार्टी के हैं यह मैं नहीं बोल रहा हूं चैनलों पर देखिए ओडवाइं कॉले में हां जो छ पार्टी के हैं मतलब यह लोगों की माननेता है जबकि ऐसा बिलकुल नहीं होना चाहिए क्योंकि इसमें नेता चुना जाता है जीजा और बाप नहीं बनाते हैं रिलेशन जाती देख के नहीं बनाना चाहिए इसमें 5 साल के लिए बना जाता देश की विखास की यह बात क् संबंदी थे जाती एक मतलब समान जाती के कैसे आईये बताते इधर कि इसमें सातियों 20 गनती बेंजकों में समान जाती खोजी जाती है इंसानों में नहीं वह कैसे देखिए जैसे मैंने लिखा समझना यहां पर A, A में मैंने लिखा 3 x y z और B वाला मैंने लिखा 3, मानलो 13 लिख दिया और 1 x square y z तो आप यह बताइए, क्या यह दोनों सजातिये हैं? A और B सजातिये हैं, अगर हां तो बोले यास, आप लोग फट से बोले याई, नहीं है तो यन यह दोनों सजातिये हैं, देखिए इसमें क्या क्या देखा जाता है मोग खुरूप से हम वो बात बताएंगे आपको, आईए इधर समझिए, मैं देखूंगा कौन बोल रहा यास, सबसे पहला जबाब जो आया है, वो आया है योगेंदर सिंका और क्यूट फिचा खान इन्होंने गलत बताया, योगेंदर ने सही बताया है, ठीक है, ये दोनों सजातिये नहीं हैं, क्यों नहीं है, देखिए, इंसानों वाली जो राजनीती बताई उसमें तो सिर्फ जाती देखा जाता है, लेकिन ये मने नहीं बताया कि धरम भी यहां पे, क्योंकि ये मुद्दा कुछ ऐसे ही है, और इस महाल में आपको जादा समझ में आएगा, मैं इसलिए ये मुद्दा उठा रहा हूंगा, थोड़ा सा रुकिएगा, ये कहां गया वो, जार मिल जा भाई, मिल गया, ठीक है, तो इसमें क्या-क्या देखा जाता, ऐ जाते हैं, नमबर एक इसमें चेक करते हैं, हम लोग, समान चर्फ होना चाहिए, बतलब जो वरियेवल्स हैं, वो इक्वल होना चाहिए, ठीक है, और नमबर दो, इसमें घातें भी समान होना चाहिए, अब राजनीती से आजाओ दूसरे सिस्टम में, जैसे किसी की साधी भ पर कि जाती है, ऐसा रुपए देख के कि जाती है, वो कहां मैं पढ़ा था, बेटियां बेही जाती हैं, खेतों पर दौलत पर धन पर दहच पर, लेकिन बेटियां बेही नहीं जाती हैं अपने प्रेमियों के साथ, समझ रहें ना, ये समाज की मानता है, तो फिल हाल, मुख्यमंतरी है तो उनकी साधी रिक्षा वाले घर नहीं होगी यानि उनकी पावर भी देखी जाती साधी बैया में नार्मली थोड़ा एककल होनी चाहिए कोई बड़े घर अने का है तो भुत कमी मिलेंगे जो बहुत निम्न जगा पर साधी कर लें है तो क्या-क्या देखा-जाता जाती भी देखा ज्वालत अब। पावर भी देखी जाती पावर का मतलब घात यहां पढ़ाई वाला से जोड़ें तो समझे रहे वैलेंटाइन डे से दिल बचा के इधर भी लगाया होगा तो समझ रहे ना समझ गए इन में चर तो समान है चर जानते हैं आप लोग की नहीं कितने लोग ऐसे हैं जो चर नहीं जानते हैं चर का मतलब घास चर नहीं क है पहले हम लोग छोटे देगं चर्ष पोलते था हम लोग जानते दे ARE गहां चर्ष यह आहिए देखि interrupt अछ fav को बोलता है वयरिय ऑल इसको in लिक्वाल इंगिलिस में लिखेतो इक्वब अमध्य विधिल सब सिंगल है मैं देख रहा हूं ठीक है सब सिंगल हो जल्दी से हमारी दुआये समानचर कैसे इसमें भी एक्स है इसमें भी एक्स है वाई है लेकिन गहातें भी समान होनी जायी है इनकी घात टो दो है इनकी एक है जिस पर जिस antim पर कुछ नहीं होता उनकी घात एक होती जो लोग यह भी न हम जानते हैं कि चर क्या है आ चर क्या है तो तो पीपएर ऑड़ स्टडी का बेशिक मै eff dads क्योंकि इसके पीछे जाएंगे तो और बहुत दिक्कत हो जाएगी इसलिए इसको पढ़ा दिया हूं ठीक है यह पढ़ा दिया हूं बेसिक में आप वहां से देखिए मज़ा आ रही नहीं थोड़ा बहुत ठीक है लेकिन कलास को भी लाइक करते जाए हमें मतलब लाइक मतलब विडियो को आईए तो इसकी घात जो है बराबर नहीं इसलिए यह जातीयन नहीं यह सजातीय नहीं आ है निखर बघल में इनके पडोस में आ जाईए कि यहi स्कॉयर वाई स्कॉयर और शी वाला है कि यह थार्टीन एक्सस्कॉयर वाई स्कॉयर ये दोनों सजातिये हैं या नहीं बताईए ये सजातिये हैं कि नहीं मैं बता देता हूँ ठीक है बहुत अच्छे बरी गुर्जिनों ने बताया अच्छा है ये सजातिये हैं कुछ लोग कहें कि का है आप तो बताये थे उससे थोड़ा लग लग रहा है हाँ आईए समान चर होना चाहिए, इसमें चर समान है, घाते भी समान है, चर समान का मतलब इसमें एक्सवाई है, इसमें भी एक्सवाई है, कुछ लोगों की नजर में थर्टीन खटक रहा होगा, थर्टीन खटक रहा होगा, इसको ऐसे जान लो, आप कहीं साधी करने जा रहे हो, लोग अक्सर देखते हैं, लड़की लड़का सुन्दर है, काम्याब है की नहीं, उसकी मम्मी कितनी काली है, पापा के इतने खराब हैं, उससे नहीं मतलब होता है, खराब का मतलब देखने मे समझ रहे हैं तो ऐसे क्या करना हैं इसको देखना यह में हैं, यहां पर हम्मी को नहीं मतलब है कि इसते कोई मतलब नहीं है, इसके नंबर जो कुछ भी दिया हो, उससे मतलब नहीं होता है, आपको शर्प चर देखना है और उसकी गाहता हैं दो चीज इक्क्वल होनी चाहिए बस वह दोनों है तो बात बनी मज़ा आ रहा है ना दिल तूटा है आज ना मेरा इसलिए मज़े से पढ़ा रहे हैं कि अब लोगों को समझ में आया यह क्या है सजातिय पद हैं अभी इसमें थोड़ा साम और आपको आगे बढ़ाते हैं आये इधर देखिए देखते जाएएगा अब इस कलास के बाद ना आपका कोई डाउट नहीं होना चाहिए मज़ा आ गई ने आप लोगों को नहीं मज़े लेते रहिए लेकिन जो मैंने पहले स्टार्टिंग में बताया था उसे याद रखिएगा यह प्यार वार का जो लफड़ा है न यह बड़ा खतरनाक होता है सव में से नब्वे लोग बरबाद हो जाते हैं तसी लोग बनते हैं आईए देखिए इधर हाँ तो आप यह बताये तीन मैं बार बार तीन काय लिखता हूं एक्स वाई और इधर है नाइन एक्स इसक्वाईर वाई तो यहां है याक्स का इसक्वाईर वाई समझते हैं जाना और यहां है सिर्फ याक्स वाई यह बताइए इसमें कितने सजातिये पद के जोड़े बनेंगे इसमें कितने सजाती ये पद के जोड़े बनेंगे क्या इसमें लाइक टम्स है बोलिए देविट जी बिल्कुल कमेंट आपका आ रहा है तो प्रिया जी बिल्कुल आपका भी कमेंट आ रहा है आप लोग कलास को लाइक नहीं कर रहे हैं तकलीफ इस बात की और ज्यादा हो र पर अगर नर्मली देखें तो इसमें यक्ड वाई चीं कि टू है भाई कि वाई कि वरन है इसमें एक्सख की गहात ऑर य-दोनों की वरन है इन लोगों का जुगार हो गया यह सजातिये पद हो गए 32 x y and x and y यह क्या हो गए like terms लेकिन आप इनका relation इनसे नहीं बना सकते यह सजातिये पद नहीं होंगे आप ऐसे नहीं कह सकते हो कि ये दोनों सजाती है ये सजाती है नहीं है क्योंकि घाते समान होनी चाहिए चर भी समान होना चाहिए ऐसे समझे लो इनकी क्या दोनों का धरम तो एक है लेकिन जाती अलग है तो साधी ये समाज तो विकार नहीं करता ना अलग अलग जाती में धरम बले एक है तो ऐसे हैं यहां धरम का मतलब ये चर यनि यक्सवाई और जाती का मतलब घात इसको इससे इसलिए जोड़ा जारा जिससे आपको स समझ में आजाएं कि आप जी रहे हैं वह बाते जाद समझ में आती हैं तो यह क्या है यह ऐसा सजातिये सम्भव नहीं हैै ऐसा नहीं हो सकता है लेकिन इसका relation इसके साथ हो सकता है क्योंकि ये घाते बराबर हैं चरवी समान है ठीक है एक दूसरा भी बनेगा 9x²y और x²y ये भी क्या है सजातिये पद है उमीद है कि आप लोग सजातिये बिजातिये समझ गये होंगे तो आगे बढ़ते हैं ठीक है आगे चलें आगे बढ़ें ठीक है मिटा दें इसको ओके तो देखिए बहुत से युवाओं के दर्द भी आ जा रहे थे मैंने कमेंट्स में देखा था जैसे पंडित जी हैं कहे रहे हैं जीने का मन नहीं करता है जिन्दगी ना आप ही को मिली है किसी दूसरे के भरोस से नहीं मिली है और जो कुछ कपल साथ जैसे बैलेंटाइन डे है जिन लोगों का गड़बड हो जाता है जो कुछ लाइफ से रूट जाते हैं कि मतलब भाई अब तो मैं उसके प्यार में मर जाओंगा मर जाओंगी मैं मर जाओंगा ही नहीं मर जाओंगी भी यह महा मूर्खता है क्योंकि जिसका देखो ऐसे समझ लो आप जो आपका है वो कभी जाने वाला है नहीं और जो आपका था ही नहीं उसके लिए गम किस बात की इसे यह कहना तो आसान है लेकिन इसको समझाना मुश् लेकिन यह रियल्टी जो आपका है वो कहीं जाएगा नहीं पर जो आपका था यह उसके लिए घम के इस बात का अधिया आए टॉपिक पर चलते हैं थोड़ा थोड़ा दिल को समहाल के रखिएगा यह सब पागलपन होता है होता है हर कोई जानता है लेकिन करना हर कोई चाहता है मतलब समझ रहो है असे बहुत सारी चीजे हैं बात में बात होती रहेगी तो सजाती है भी जाती है आप लोग समझ गए न अच्छा एक बात बताइए यह वाला जैसे मैंने लिखा x square yz और 9x y² और 3x yz एक मैंने और भी लिख दिया 27x square y square z ध्यान देना तुनते भी जाना 27 x² y² z और x² y² z और 105 x² y² z यह बताइए क्या यह बजाती हैं कोई इसमें से सजाती हैं कोई हाँ ए अब भी कौन सा है वह देखिए थोड़ा सा पढ़ाने भी दीजिए नहीं तो यह प्यार मौबबत वाला आज कलास बैलेंटाइन डे को समर्पित हो जायेगा आज है 14 फरवरी 2022 जो लोग कलास को बाद में देख रहे हैं वो लोग जान लें इसलिए इस कलास में इतनी सारी चैर्चाएं हो रही नहींकि यह पढ़ा रहा है कि मौबत सिका रहे है च है यह लोगोंकी तकलिफ्प है इसलिए बिच अगर आप लोग चाहते हैं कि इसके बारे में और चर्चा की जाए तो आप लोग सभी जल्दी से वाई लिख लिख के कमेंट करेंगे अगर चाहते हैं कि इस टॉपिक को बदल दिया जाए आगे बढ़ें तो आप यहन लिख के कमेंट करें चलिए जल्दी से हाँ बिल्कुल सही कह रहा है बच्छा आप महबत और नौकरी दोनों एक जैसी होती है लोग रोते रहते हैं लेकिन करते रहते हैं लेकिन यह थोड़ा गड़ लग रहा मुझे इसके साथ एक कोई और चीज जोड़ा गया था चलो जाने दूँ है भगवान कहां से आ गया अभी लोगों का दिल है कि मैं इस बारे में चर्चा करूं कुछ लोगों का है ठीक है कर लूँगा अभी और आगे थोड़ा पीछे चलना पड़ेगा आईए ठीक है जो लोग चाहते हैं इस पर और चर्चा की जाए बिल्कुल करेंगे थोड़ा रुकिए सुनिए जरा सुनिए समल लिए तो साथियों इसमें हम लोगों को चर और अचर ये भी समझना होगा क्योंकि इस पर अभी टॉपिक चलेगा और बीज गणितिये बेंजक मैं इंगलिस में भी बताऊंगा इन्हें अलजेब्रिक इक्सप्रेशन बोलते हैं क्या बोलते हैं अलजेब्रिक इक्सप्रेशन थोड़ा सब्र करिए हड़ जावाई कि अलजेब्रिक कि इक्सप्रेशन कि इस्पेलिंग पता नहीं सही है कि नहीं अब मैच करा लीजिएगा इसे बैरियाबल बोलते हैं कि इसे कांस्टेंट बोलते हैं कि काथियों आपने पढ़ाओ का नंबर्स जिसे आचर बोलते हैं कि जैसे 1 2 3 4 जितने भी नंबर्स हैं कि इतनी भी गिंती आपने देखा होगा सुना होगा सीखा होगा वो सभी क्या है चैरपद है कंस्टेंट है और चैर का मतलब क्या है हाँ एक चीजी है इनकी संख्या अनिश्चित होती है अनलिम्टेड होती है इनकी कोई लिमिट नहीं होती है क्योंकि अचैरपद बहुत सारे हैं मतलब इनकी कोई लिमिट नहीं है जैसे हम बोलें कि संख्या कितनी है तो भाई संख्या की कोई लिमिट नहीं लाग दफ लाग करोन दफ करोन आरब खरब पता नहीं कहां तक लेकिन जो चैर होते हैं वरिये बल्स यह A B C D Z तक होते हैं इनकी संख्यान निश्चित होती है 26 होती है आप सभी समझ गए न कि टेट का फाइनल अफीसियल आंसर की और रेजल्ट कब तक आएगा भाईया देखो भी पढ़ाई वाली बात चलने दीजी यह समझ गए वरियेबल्स क्या है और कांस्टेंट क्या आप लोग समझ गए इनकी इंगलीज हिंदी इधार लिखा है क्लियर अगर आप लोगों को समझ में आया तो थोड़ा सा बताईए तो भाजी बहुत बहुत धन्यवाद दिल से धन्यवाद अगर चर पद है तो आप लिखिए वी फार वरियेवल्स अगर यह अचर है तो आप लिखिए सी फार कंस्टेंट बताई यह क्या है अगर सबको आगया मुझे पता है आप छोटके बच्चे नहीं है इसमें कुछ बच्चे वाले भी है लेकिन फिर भी मेरा फर्ज है पूछना अरे चाच्चा इतना आसान तुमको भी और सी लिखने को बोल रहा हूं तो तुम चरा और अचार लिख रहे हो ठीक है इसका सी जबाब है कॉंस्टेंट यानि आचर हिंदी में ठीक है इतनी भी संख्याएं है चाहे 19 हो गया 128 हो गया यह 312 हो गया कोई भी नंबर है वो क्या है वरियबल से हैं आचर पद है इतने भी एवी सीदी एक्स वाई जैड पी क्यू आरेस मिलेंगे वो सभी वरियबल है रुक रुक के बोलना पड़ता है क्योंकि कुछ लोग के दर्द होने लगता है लगतार बोलता हूं बड़ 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 अचार खटाई नहीं बोलो नहीं गड़ बड़ हो जाएगा तो यह समझ गए अब अलजेबरिक एक्सप्रेशन क्या होते हैं वह यह आ कैसे आईए बताते हैं आईए बताते हैं कि यह दोनों मिलके तीसरा कैसे बनाते हैं मतलब हम दो थे दो से तीन हो गए अब समझ रहे हो ना जैसे लोग का साधी व्याह होता है ना तो पहले दो रहते हैं फिर तीन हो जाते फिर चार हो जाते हैं पस इससे ज्यादा नहीं हो तो इन दोनों को आपस में मिला दीजिए मतलब मल्टीपल कर दीजिए एक परकार से या फिर हाँ ऐसे भी कर सकते हैं तो यह बना 4x इनको जोड दीजिए तो यह बना 4-x 4x इनको घटा दीजिए तो यह बना 4-x 4x समझ रहे हो ना यानि जब दो चर और आचर मतलब कोई भी चार आपस में मिले तो क्या हुआ एक नया पद का जनम हुआ इसको लिखिए थोड़ा सा इधर मैं इसको सेटलमेंट कर देता हूं एक मिनट यह गड़बड कर रहा है लिखिए जल्दी करिए हो गया थीक है तो साथियों इसमें अभी आपको पढ़ना है एक पदिये बेंजक दुई पदिये बेंजक तीन पदिये बेंजक चार पदिये बेंजक यह भी पढ़ना है तो यह क्या हो गए यह आपके बीजगनतिये बेंजक हो गए क्या हो गए पदिये बेंजक हो गए अलजेबरिक एक्सप्रेशन हो गए यानि जाब हो कुछ लोग सोच रहे होंगे कि का जब चार आचर मिलेंगे तब अभी बीजगनतिये बेंजक होंगे नहीं इसमें दो चर मिलकर के भी बेंजक बना सकते हैं आपको पता है न अब मैं जादा नहीं बोलूँगा नहीं तो बहुत ओवर हो रहा है जैसे यक्स का यक्स में गुड़ा हुआ तब भी यक्स का इसक्वार हो गया अगर यक्स का यक्स में जोड़ा जाएगा तब भी दो यक्स आएगा अब यह कैसे आ रहा है इसके लिए आपको बेसिक मैथ आना चाहिए इसके लिए आपको बेसिक मैथ आनी चाहिए ठीक है अब हम बात करते हैं उसके पहले आप यह बताईए और प्लस यक्स एक पदिये बेंजक है कि दुई पदिये बताईए एक पदिये बेंजक है कि दुई पदिये बेंजक है भाई किस परकार का बेंजक है यह जड़ा सोचिए और बताईए बात करते हैं, थोड़ा सा रुकना, इसे मैं हिंदी में ही बताऊंगा, इंगलिस इसकी मुझे आ नहीं रही है, देखिए, अभी तक हमने क्या पढ़ा, चार आचर पढ़ लिया, सजातिये, बिजातिये पढ़ पढ़ लिया, पीजगरतिये बंजक पढ़ लिया, अब क्या प एक पदिये बंजक, और दूइ पदी बंजक, और तिरपदी बंजक, ठीक है, एक पदी बंजक, इसको एक हम मिला के लिखेंगे, ये कलास सब्ता में तीन दिन होती है, दोमवार, मंगलवार और बुधवार को होती है, पिछले बीक नहीं चली थी, कुछ बैस्तता थी घर म में इस वज़ा से, रहे तो सब्ता में तीन दिन, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, मंडे, टूजडे, बेडनाश डे, लाइव होती है, अगले तीन दिन रिविजन होता है, ठीक है, साथियों वो अलजेबरिक एक्स्प्रेशन जिसमें सिर्फ एक ही पद हो, एक ही और द ये अगर इनके बीच में प्लस या माइनस का चिन लगा है, याद रखना, अगर प्लस या माइनस का चिन लगा है, तब ये दुई पदीय बंजग बन जाएंगे, अभी ये एक पदीय है, क्या है ये, एक पदी ये बंजक है न ये ये एक पदी ये बंजक है लेकिन अगर इसमें बीच में पलस या माइनफ लगा होगा ये जैसे ये क्या होगा दूई पदी ये बंजक होगा अगर माइनेफ लगा तब भी क्या है दूइपदी ये बन जागे लेकिन ये कहीं कहीं गलत होता है कैसे ये तभी सही होता है जब ये दोनों पद आपस में क्या हो अलग अलग कटेगरी के हो यानि एक चर हो तो एक अचर हो समझ रहे हो ना अगर यह सेम हो जाएंगे तब पिर आज सी स्थिति प्र गलत हो जायाएगा जैसे देखिए ये तू ये क्या था कांस्टेंट था ये वर्यवल था अगर एक्जामपल के लिए यहां पे देखो माल लेते हैं कि真的 ये भी पी है तो भाया हो चचा हो अगर P में P जोड़ेंगे तो ये 2P बन जाएगा ये एके पद है ये 2P एके पद माना जाएगा ये P into P याद रखिएगा अगर ये दोनों कापस में गुड़ा भी करेंगे तब भी P का इसको आराएगा ये भी एके पद है इसमें थोड़ा समझने वाली चीज है तो इतना सबको समझ में आया या यानि जो 2P द दिएगा इसमें थोड़ा दिमाग लगेगा थोड़ा दिल और दिमाग दोनों लगेगा मैंने इसलिए पहले बता दिया थोड़ा अगर दिल और दिमाग बचा के रखें तो इसमें लगाई यह जैसे दो है न यह दो पद आगे देखिए जैसे माल लेते हैं X और Y है तो यह क्या एक पद यह है लेकिन अगर X प्लस Y हो गया तो यह दूई पद यह है X माइनस Y है तब भी दूई पद यह है पहने का मतलब यह है कि अगर बीच में प्लस या माइनस का चिन लगा है तो वो दो पद यह है लेकिन इसमें कंडिशन यह है कि वो दोनों पद अलग-अलग काटेगरी के होने चाहिए सजातिये नहीं होना चाहिए एक परकार से जिकि वो आपस में जूड़ घट ना सके क्योंकि सजातिये पद ही आपस में जूड़ जाते हैं घट जाते हैं और जब वो जूड़ घट जाते हैं तो वह एक बन जाते हैं समझे रहो ना यहनि दो मिलके एक हो जाते हैं समझे रहो ना काका लोग भी हैं कलास में चलिए अच्छ आप लोग समझ गए είναι बिजातिये पद भी समझ गए की नाई तो हाँ हम लोग पढ़ रहे थे अभी एक पदीये की पद ये बेंजक एक पदीये और दूइ पदीये कि देखिए अगर बीच में कोई ऐसा साइन लगा है कोई ऐसा चिन लगा है जिनको आगे हल नहीं किया जा सकता है कि तो ऐसी स्थिति में वो मतलब एक से अधिक पदका लाएगा जैसे देखिए आप लोग बताईए जैसे फिर ये कितना पदका बिच्शक है बताईए एक पदका है आव हुआ ओ एक लिख दीजिए जिदी तटो चुना पदिए तो चर नप यह बताओ का अ चक्ति का ये हाए सब पांडे जी आपको पढ़ना नहीं है आपसे निबेदन है कि आप कुछ और करिए क्योंकि मैं देख रहा हूं आप आंसर कभी नहीं देते हो तिर्क दूसरी बातें कर रहे हो जो कलास से संबंदित नहीं अभी तक तुम्हें अपने फ्यूचर फिडर लग रहा था तुम दूसरे बारे में इंक्वारी कर रहे हो कहां से आयो भई जिंगर निरंजन ठीक है जो लोग कह रहे हैं कि ये तीन पदिये बंजक है वो गलत है ये दूई पदिये बंजक है देखो अकसर लोग तीन पदिये बता रहे हैं कुछ लोग एक पदिये बता रहे हैं इसमें क सजाती है मैंने कहा था कि मिल τα क्राइब को नहीं यह तुम सोच रहे हो यह दोनों जूड जाएWe औरी पता य समझ में न यह इसका फाइनल होगा आप इसमें हम देखेंगे कितने पद हैं दो पद है इधर देखिए यह भी एक पदिये में भी बदल सकता है पैसे अगर इस पर भी एकस का स्कॉयर होता तो यह एक पदिये बन जाता कैसे बन जाता क्योंकि इसका गुड़ांग को वन है इसका भी वन है इसका थ्री एत यह हो जाता फाइनल में फाइव एक स्काय स्कॉयर अच्छा एक बात बताओ तुम जराओ यह जो आया कितने लोग को समझ में आया बोल ये yes, जिनको नहीं समझ में आया no जिनको आया why, जिनको नहीं आया येन लिखे कमेंट करें मैं देखता हूँ कितना दिल और दिमाग आप बचाया आज बैलेंटाइन डेस एधर के लिए कितना बचा के रख्या कुछ लोगों का तो खतम हो गया उसी में वैरा भी कुछ-कुछ खतम हुआ कुछ बचा के लिए हूँ आपके लिए जिनको समझ में आया वाई जिनको नहीं आया यन इसमें प्रीति को आया अनुपम को भी आ गया विमलेस को नहीं आया असनेहा रेखा लगबग लोग को आ गया है कुछ ऐसे खिलाडी है जिनको नहीं आया है अच्छा ठीक है तो जिनको नहीं आया है न वह पीवियार स्टेडी अप्लीकेशन डाउनलोड करें प्लेइस्टोर से पहले बेसिक मैद पढ़ें जी रोलेबर को तब आएगा चलिए इसमें एक कंडिशन और भी हो सकती है यह तीन पदिये बेंजक भी हो सकता है देखे कई कंडिशन होती है अलग अलग इस्थितिया मैं समझा रहा हूं अगर आप एक के में समझ जाओगे ना तो कभी नहीं भूलने वाला है उसके पहले एक चीज़ और बता दें सुन लिज अरे वही जो बगल में लटका रहता चुटका से यह देखिए जैसे 9 और जेट का स्कॉायर लिखा इसमें जो जेट के साथ में लगा हुआ दूसरा पद है वही क्या है गुडांक है अगर हम बोलें कि जेट स्कॉयर का गुडांक क्या है तो 9 है ठीक है गुडांक समझ लिखा 121 यक्स कफावर 5 तो यह बताइए कि यहां पर यक्स कफावर 5 का कोफिसियंट क्या है अगर मैं घातांक की बात करूं तो घात कितनी है तो घात कितना बहिया 5 है कितना बाबू 5 है समझ गए न सभी समझ गए न रज्जा चलो आगे बढ़ें ठीक है इतना क्लियर कोई दिक्कत नहीं कोई परिसानी नहीं ठीक है लिख लिजिए इतना पहले नोट करिए नोट करिए जल्दी करिए लिख लिए चलो ठीक है तो हाँ अब हम बात गुडांग वाली पूरा कर दिये अब सुनिए अब कोफिसियन जान गए ना जान गए ना गुडांग घातंग जान गए तो इसमें ये तीन पदिये भी हो सकता है कब अगर इसकी घात अलग अलग हो जान जैसे इसका वन हो गया इसका थिरी हो गया इसका टू हो गया अब ये कितने पदिये बंजक हो गया अब ये तीन पदिये बंजक हो गया क्योंकि ये आब आपस में जुड के एक नहीं बन पाएंगे नहीं इनकी आउकात अलग अलग हो गई है इनकी घात अलग अलग हो गई अब ये जुड करके पांच यक्स का घात तीन या दो या एक नहीं बना पाएंगे समझ गए न एक पदिये दुई पदिये तीन पदिये और बहुपदिये जो तीन से ज़्यादा होता है दो या उससे अधिक पद हो तो समानिता वो बहुपद कहलाता है समझ रहे न दो या उससे अधिक पद अगर होते हैं तो क्या कहलाता है बहुपद कहलाता है वह से इसमें पर शुबत होता तिरपधी यह भी बोल दिया जाता है है को थीक है का मज़ Gmail था यह ब अवर प्रफ को इंग्लिस में पॉलिग्णामील बोलते हैं कि Could को क्लियर हो रहा है ना आगे बढ़ा जाए कहानी ले करके ठीक है तो आप लोग ये सारी चीजें समझ गए अब ये बता भाईया राज्जा बाब्बू इधार आओ बताओ चलो देखो ये बताईए कि तीन धान यक्स कगात पांच ये में चर्चा एक्ठियो लटका है ये कितने पदिये बंजक है जरा सोचिये और बताईए सबसे पहला जबाब आया सुप्रिया का आरेखा आर्ती अफनेहा राधा और अनुपम प्रीती थिजा देबेंद्र और धरंबीर ए भाई तोड़ा पहले बताया करो ना इसका सही जबाब है दूई पदिये बंजक कि हो जाते मैं और तुम अगर हम हो जाते मतलब समझ रहे हो मैं और तुम मिल करके हम मतलब एक तो यह क्या है यह दोनों मिलके हो जाते हैं वैसे यह दोनों एक ही कटेगरी के हैं दोनों आचार अचर पद हैं जूड़ जाते हैं आपस में तो यह 5 हो जाता है तो 5 प्लस यह य कोड़ घटा लेते हैं तब देखते हैं कितना पदिये हैं पहले नहीं है कि समझ रहे हो ना जैसे आप पाइलिम पैसा रखे हो कुछ चिल्लर इतना सारा तुम पहले गीनों तो कितना रुपया हूँ हो सकता है दसाई रुपया हो एक एक कतों तो ऐसे क्या यहां पर अगर यह उल्जा हुआ है इस तरीत तो आप इसे अनुमान नहीं लगा सकतो कितना पदिये है उसे जोड़िये घटाईए गुड़ा भाग करिये हम फाइनल अगर आ जाए कि हाँ आप इसके आगे कुछ करना संभव नहीं है तब आप कह सकते हैं कि हाँ यह सजाती ओ सरी एक पदिये बेंजक है या दुई पदिये है या तीन पदिये है जैसे अगर यह फाइप प्लस यक्स कपा और फाइप आ गया अब इसमें कुछ भी नहीं किया जा सकता है ना इसे जोड़ा जा सकता है ना घटाया जा सकता है ना घुड़ा भाग किया सकता है समझ रहे ना लेकिन आएसी कंडिशन में आप नहीं डिसाइड कर सकते हो कि एक पद ISBN यह है या तीन पदिये है जो भी कलास को दिल से देखा होगा पूरा एक एक पॉइंट ना उसके दिमाग में घुस गया होगा तो बेरे चाया हाथावड़ी लेकर ठोकोगे बहार नहीं निकलने वाला लेकिन जो नहीं देखा होगा न उसके बारे हम कुछ नहीं कहेंगे देखे पढ़ा कई तरह से जाता है कुछ लोग डर और सरम लाच के मारे पढ़ते हैं नहीं पढ़ेंगे तो मम्मी डाटेंगी पापा डाटेंगे तो फेल होई जाएंगे तो फलनवा काएगा रहे यार लड़किया फेल है कुछ लोग के अंदर में एक जुनून होता एक जो अपने माबाप को कुछ लोग अपनी गल्फेंड बाइफ्रेंड के लिए पढ़ते हैं कि वाई युगाड बन जाएगा अगर आगे कुछ हो जाएगा काम्याब हो जाएंगे तो फिक है इन दोनों कठीक है लेकिन जो लोग लाज और सरम के मारा पढ़ते हैं वो सही नहीं तो आपको क्या करना चाहिए बिल्कुल दिल लगा के पढ़ना चाहिए कि हां इच्छा का उद्देश से सिर्फ नौकरी पाना नहीं होता है नहीं तो जो लोग आईएस की परिच्छा देते हैं न डियमेस्पी बनते हैं वो उसका कहीं उज नहीं करते हैं आप इंटरमीड चेको वही चोटा-चोटा जोड़ घटाना गुड़ा भाग सवाल पढ़ाना है वो जो बड़ी-बड़ी डिगरी लिया उसका कहीं परियोग नहीं होना है लेकिन इससे आपका दिमाग जो है न वो मता जाता है पढ़ते टाइम में कि हां खुल जाती बुद्धी कि हां कैस ऐसे कैसे किससे गहला जाता है पस इसी लिए पढ़ते हैं आजक्र लोग तो शिर्फ नव कटल से पढ़ना है एक personnes कर वहीं हो लिगर इधर किया बता रहे थे बूली गये एक पधिये दूई पधिये और तीन पधिये मिनजक न जह यह बताइए है दुई पदिये है या तीन पदिये है जल्दी करिए फटा-फट बताइए आज की बाद मैं इसमें नहीं पढ़ाऊंगा अगली क्लास में होगा क्योंकि बहुत लेट हो रहा है सबसे पहला जवाब दिया है जो उनका नाम है इसमें असुप्रिया और क्यूट वाली फिजा खान का भी आया है इन्होंने भी बताया है अंजली बर्मा इनका भी आया है और तीनी लोग का बोलेंगे क्योंकि ये लोग नंबर एक पे हैं बागी सब लोग फिसर्ड़ी है साथियों ये टॉपिक तो हम बंद करेंगे इस टॉपिक पर अभी अगली कलास में फिर चर्चा करेंगे क्योंकि इसमें अभी गागर में सागर है और पढ़ाना पड़ेगा छोटे छोटे जो हमने सवाल बताए हैं आप उनका जवाब दीजिए ये बताइए छोटका सा इसमें रच्ची भी दिमाग नहीं लगाना है सिर्फ एक जुगार लगाना है जो मैं बताया हूं पताइए रेखा आपने पहले बोला है चलिए ठीक है जो भी पहले बोला है अच्छी बात है जिसका कमेंट हमें पहले दिखता है उसका नाम हम यह बोलते हैं अनुपम ने स सबसे पहले बताया है और फिजा खान तो अभी दाता निकाल रही है मंजन भी नहीं करी आज लग रहा है कि अंदेख नहीं रहे सर्माना नहीं कमेंट में देख रहे हैं अब मनीज दूसरे नंबर पर हैं और दीपेंद्र चीख है इसमें ये चीज देखना था कि ये सभी क्या है आप को अगे टॉपिक पर का है आगे रिवीजन है ये वो टॉपिक मैं आज के लिए बंद कर दिया ये रिवीजन है इसमें सभी संख्याएं आपस में अभाज्य हैं तो अगर सारी संख्याएं अभाज्य हैं तो उनका LCM हमेशा उनका गुड़न फल होता है याद रखना अगर जितनी संख्याओं का LCM निकालना है वो सारी अभाज ये संख्याएं हैं तो उनका LCM सदय उनका गुडणफल होता है ठीक है इस बात को याद रखना जैसे मैंने दो नंबर और भी दे दिये मालो साथ और तेरा अगर मैं इनका LCM बोलूं तो इनका LCM इन दोनों का मल्टिपल करने पर आएगा तेरा सत्य इक्यानवे समझ में आया समझ में सरीता देवियारा समझ में सूरज आप सभी साथी कलास को लाइक भी करिए ऐसे मजा नहीं आ रही बिल्कुल नहीं मजा आ रही आगे बढ़े तो चलिए अब आज हम लोग यहीं से सुरू करेंगे कहा से ध्यान दीजिए गधर साइड में अब यार भ इसे सुरू करेंगे जैसे यक्स प्लस थ्रियक इसको जोड़के क्या आएगा बताईए जल्दी बताईए क्या आएगा मैं बताता हूँ इधर समझ यह जैसे अगर मैं बोलूँ कि one में three जोड़ेंगे तो क्या आएगा वह यह देखो इनकी अलग दुनिया अपनी वन में three एड़ करेंगे तो four आएगा हाइप में seven एड़ करेंगे तो फैल आएगा आएगा न कुछ उसी तरह से इनको भी जोड़ा जाता है यह एक अलग कटेगरी है क्या से जुड़ता है जरा ध्यान दीजिएगा पिछली क्लास में मैंने आपको गुडांक पढ़ाया था कोफिसियंट यह बताओ भाई सभी अगर मैं बोलूं जेड जेड का गुडांक क्या है अगर इस पे स्कॉयर भी लगा है पताइए जल्दी करिए क्या है इसका गुडांक आईए मैं थोड़ा सा चर्चा करता हूं फिर आगे बढ़ता हूं जैसे हम कोई भी नार्मल सा संख पूजा मिस्रा जी बिल्कुल आपका कमेंट आ रहा है ठीक है बहुत अच्छे इसका सबसे पहला और सही जब आप किसी ने दिया है तो उनका नाम है पूजा दूसरे नंबर पर है अकांचा इनका गलत है रोसनी का सही है अनुपा मोर्या का सही है और संजना कुमारी का भी जोडते हैं तो गुडांक ही जोडते है घात से कोई मतलब नहीं होता है इसमें यक्स का गुडांक है अगर कुछ नहीं होता तो वन माना जाता है इसका गुड़ांक वन इसका क्या है थ्री है तो थ्री वन एड होता है तो क्या होता फोर होता है न वैसे यह क्या होगा दोनों जूड़के होता है इसका मान बदल जाता है वक्त के अनुसार अपनी फायता नुकसान देखका समझ रहो अभी डीटियल में बताएंगे तो आप समझ जाओगे अगर कोई भी आपी क्वेशन देखो समीकरण देखो उसमें जो यक्स और वाई के मान होते हैं वो सब बदलते नहीं अलग- पांच बेराबर 0 कि इसने एक्स का मान कुछ रखोगे तो वाई सो और यहां पर ज़रूरी है क्योंकि जो नए नहीं नहीं भार नहीं नहीं आ रहा होगा तो दिक्कत की बात है तो यह सब को समझ में आया 4X कैसे हो गया अच्छा एक बात बताईए ज्यान दीजिएगा अगर मैंने इस पे square लगा दिया और यहाँ पर तीन घात लगा दिया तो कितने लोग कह रहे हैं कि इसका अंसर यही आएगा पताईए अगर मैंने इस पे square लगा दिया इस पे तीन घात लगा दिया तो क्या इसका अंसर यही आएगा या नहीं अगर आपका जबाब है हाँ यही आएगा तो आप बोलिये why वाई मतलब yes अगर आपका जबाब है ये नहीं आएगा तो आप लिखिए यन, मैं पूरी कहानी पे चलता हूँ, जियान दीजिये, पहली बाद तो ये आपस में जुड़ेगा नहीं, जैसे मैंने आपको बेवहारे की एक्जामपल बताया था ना सुरू-सुरू में, जिनकी घातें बराबर होंगी चर बराबर होंगे एक समान होंगे वही आपस में जुड़ते हैं इसका एक एक जामपर ले लिजिए जिन दो लोगों की बात ब्योहार पसंद ना पसंद सोच विचार और भी बहुत चीजें मिलती हैं उन लोगों में दोस्ती हो जाती प्यार ह हो जाता है लेकिन आज कल की बात अलग है लोग कुछ और देख के कर लेते हैं लेकिन गहाते अलग हैं यह जुड़ेंगे नहीं आपस में यह कभी भी जुड़ नहीं सकते आपस में अगर यह घुड़ जाएंगे इसका आंसर भी यह हैएगा इसका आंसर भी यही आएगा, लेकिन इसमें स्कॉयर था, इसले इसमें स्कॉयर लग जाएगा नहीं समझ में आया, अभी कुछ और देखिये आएगा थोड़ा देर और देखिये सब आएगा जैसे अगर मांने लिठा 9XX5 और प्लस ये 2XX5 तो ये कितना आएगा? बताइए एक और बताइए बढ़ो जायेगा थोड़ा से और साथ यक्स का पावर दो लिख दोगे तब हाँ चलो ठीक नहीं दो मत लिखो गड़ बढ़ो जाएगा थोड़ा सब्सक्राइब इसका अंसर कोई बताएगा वह भाई दो काहे लिख दिया एक मिनट ये कोई क्या कमाल कमाल के लोग है ये भाईया साहब इदार आओ पहले ये कौन बताया इसकी घात पांच अकांचा अच्छा मतलब घात भी जोड़ ले रहे हैं उप्रियतिर पाठी राहुल आप लोग इमांदारी से पढ़ेंगे न स तब आएगा पक्का आएगा बहुत अख्य है यां आई गुस्य सअब कासी मतलब इसमें यकॉट सोने चाहिए इसमें य ये मैं होना जाहिए तब ही जुड़ेगा नहीं तो नहीं जुड़ेगा इतने मस्त थे जूशोने पालपने जोने अप्स बाद प्रिए ढार है इक नया पRad नियान पनेगा नहीं तो नहीं जुड़ेगा याद रखना बस कि इसमें जूच्षैक इस्में भी 7 ठीक है इसकी घात 5 ज़र जाते हैं 9 में 2 जूड़ जाएगा 15 ज की खार जो भी रहेगा य्यारा इसमें कोईधलाव नहीं करतें इसमें देखिए इसमें सभी की घात सेम है की नहीं सभी की घात सेम है या नहीं बोलो जल्दी से भई तीन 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 सब में है न अगर ये ऐसा है तो इनके जितने भी गुडांग है आपस में जुड जाएंगे इसका गुडांग 5 है इसका गुडांग कुछ नहीं है तो 1 है बाई जिसके कोई नहीं है उसके माईव आप है इनके देखो 9 है इनके 7 है जो लिए 5 एक 6 और 9 कितना हो जाएगा 15 15 7 15 25 22 22 कितना हो गए 22 22 यक्स का पावर 3 सबसे पहला इसमें जो सही जबाब दिया था इप्या तिवारी संजना ठीक है चलिए यह भी सही है अच्छा इक बात वताओ भई जरे आओ सब लोग देखो ध्यान से अगर मैं इसकी घात दो कर देता हूं तो क्या तब भी यह सभी जोड़े जा सकते हैं तब को आपस में जोड़ा जा सकता है पताईए बोलिए यास या नो अगर मैंने इसमें से एक की घात बदल दिया तो क्या तब भी यह आपस में जुड़ सकते हैं यह नहीं जुड़ सकते हैं यह नहीं जुड़ सकते हैं जैसे अगर आप 10 गधों के बीच में गोरा चुड़ दो तो क्या गधों के बीच में गोरा चुप जाएगा अगर गोडे का बच्चा भी ओगा तब वह अलग दिखेंगा नीन वैसे क्या है इनकी घाते तीन तीन है इनकी क्या है तीन तीन है इसकी दो है यह आपस में नहीं जुड़ने वाला है जब जबसी वाला काम नहीं है इसकनेक्ट और रिकनेक्ट हो रहा है यह देखिए आपस में नहीं जुड़ेगा नहीं जुड़ेगा यह और यह जुड़ जाएगा तो पांच एक छे साथ तेरा यह थार्टीन एक्स का पावर थ्री लेकिन यह बचारा अपना अलग घर बनाके ऐसे ही रहेगा यह बस यह अंसर होगा कि मैंना यह क्या होगा इसका अंसर होगा तो अब बहुत ज़्यद्व बढ़ते हुए आगे बढ़ते हैं आपने जोड़ना सीख लिया है कैसे जुड़ता है आप समझ गये हैं अब हम देखेंगे घटाना गटाना भी ऐसे से में डू से मोगा आप कर लिए अभी कर लेंगे जैसे जोड़ना था वैसे ही घटाना है उत्में जूड़ रहा था इसमें घट जायागा बस और कुछ नहीं चलो यहां आजाओ इसका अंसर कितना आएगा जरा बताईए अगर 9x का पावर 5 से 2x का पावर 5 को हम सब्ट्रेक करेंगे तो कितना आएगा कि यूपीडीलेट के यह समष्टर के सिलेवस की बात हो रही है यह कहीं कच्छा तीन वाले कर नहीं पढ़ा जा रहा है रेपन यक्स की पावर 5 आएगा फीजा खान का आ रहा है आए रिकवरी नहीं वी वीडियो की कोर्स का रिकवरी जो है न वो पॉसिबल नहीं है 5.600 जीवी ड़टा है बात करेंगे बात में कल मने बताया था उसके बारे में यह आपस में क्या करेंगे घड जाएगा इसमें से घटेगा तो यह क्या आएगा से बनाएगा वेपन यक्स का पावर 5 इसी तरह से एक दो और देख लीजिए अगर मने लिखा 19 यक्स और माइनस 3 यक्स तो भाईया इसमें यक्स यक्स क्या है समान तो यह गुडांग गु इसे जैसे तीन यक्स वाई जैड का स्कॉयर माइनस नो यक्स वाई जैड का स्कॉयर यह अपसाई है अब बताओ इसमें इसमें कुछ दिमाग लग रहे हैं देखिए इनमें यक्स है इसमें भी यक्स है इसमें भी वाई है इसमें भी वाई है इसमें जेड है इसमें जेड है घातें भी सब में बराबर बराबर ही लग रही है तो अगर ऐसी इतिती बनती है तो आपस में घड जाएंगे और इसका जबaking इस्कोईर है लेकिन चीज और नश्य जहान रखना यहां पर मगर का ऑगया यह घाध दो गई तब क्या होगा इताये। अगर यहां पर इसकोईर लगा दिया एक सुर्ण होगा यह निजिक्ञाबहत ही समझने वाली चीजी जो मैं बता और आड़नों कोई बताता निजल्दी से अ भर्च्टा फटा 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 भर्च फटम करते हैं छटर फटर करके इसको भर्टक भर्टक के भताते utph यह हम अब गटे गाने मासरी से अन्याइब और बैज वाले की आपस यह तिनीफ हो न तो यह लोग होंगे अलग बात है अब को कि बगल में बैटके कौनो इसका अगर आंसर लिखना जाए तो यही आएगा जितना है इसको ऐसा नहीं लिखेंगे पर किरिया करेंगे एक्टिबिटी इनको ऐसे लिख देंगे बस यही इसका अंसर आजाएगा तो यह आप सीख गए में पॉइंट पर आते हैं गुड़ा वाला मल्टिपल वाला थोड़ा सा अलग है यह थोड़ा सा अलग है कैसे चलिए जल्दी से आगे बढ़ते हैं आपने सीखा पीजगंतिये बिंजकों का जोड़ना घटाना और गुड यह उल्टा-पुल्टा करके भी पूंच सकता है ऐसा नहीं है देखो समझो कैसे तक इसको भी आपको करना पड़ेगा करके बताइए कितना हैगा 2x का पावन 9 माइनस 1x का पावन 9 जैसे यहाँ पर दे दिया 128x का स्कॉाइर वाई माइनस 125x स्कॉाइर वाई स्कॉाइर क्या आएगा कर लेंगे आप लोग इसे वहीदे को बादचीत ना करो बादचीत ना करो प्रीति सुप्रिया अजय और यह कुछ लोग हैं जो कुछ अलगे दुनियम जी रहे वरना यह जो यहां पर हो रहा है ना इस नहीं आए चलिए आगे बढ़ते हैं डिश्टब नहीं करिए इनको कर लीजिएंगे आप लोग गुड़ा भाग में क्या करेंगे बताते हैं देखिए इधर साइड दो कालम बना लीजिए जैसे अगर तीन का दो में गुड़ा करते हैं तो छे हो जाता है वैसे अगर यक्स का यक्स में मल्टिपल करते हैं तो यक्स का पावर टू हो जाता है कि और आगे देखिएगा ज्यान दीजिए कि नौ का अगर चार में गुड़ा करेंगे तो 36 उसी तरह से अगर यक्स का इसक्वायर का अगर हम यक्स में गुड़ा करेंगे तो यक्स गात तीन अच्छा इसमें से कितने लोग हैं जो इसको समझ गए नहीं समझे ना तो मैं बताता हूं देखिए हाँ जोडने और घटाने में तो यह होता था कि कहाते बराबर होनी चाहिए ज़र इक्वल होना चाहिए तब ही जुड़ेगा तब ही गटेगा लेकिन गुड़ा में ऐसा नहीं है गुड़ा में कुछ भी हो सब चलेगा यह संबिधान पर आधारी था एक पर कारफे जैसे आपका मैं सब चीज ले जा करके क्या मां करें लेकिन संबिधान क्या कहता है इसको तुम चाहते हो ना उसी के साथ संबिधान तो भी कार करेंगा आप किसी के साथ भी रह सकते हो साधी व्या कर सकते हो जिंदगी विता सकते हो यह संबिधानिक है तो में कुछ ऐसा ही है इसमें कुछ भी नहीं देखना है इसमें ना गहातें बराबर देखनी है नचर बराबर देखना है जो भी रहेगा सब का गुड़ा हो जाएगा लेकिन कैसे होगा क्या होगा आईए देखिए मैं थोड़ा डीटियल में बताता हूं इधर समझे है जैसे अगर मैंने लिखा यहाँ पर तीन यक्स का स्कॉयर और गुड़ा नो यक्स का पावर पांच यहाँ पर घात अलग है यहाँ पर भी अलग है लेकिन इनका क्या होगा आपस में गुड़ा हो जाएगा पहले तो गुड़ांग गुड़ांग का गुड़ा हो जाएगा दिन का नो में गुड़ा हो जाएगा तो तीन नोव 27 और फिर क्या होगा कि उच्छ लोग कह रहे होंगे पांच दून अदास हो जाएगा नहीं गाते जुड़ जाती हैं गुड़ा होता है किसका नीचे नीचे के नंबर का होता है तीन का नौ में हुआ तो 27 और यह दोनों जुड़ जाएंगे तो यक्स का पावर से बंद समझ में आया ना आयान सभी को समझ में जैसे अगला देखिए अगर यहां पर हमने लिखा y into y का square into y z अब यहां से समझना थोड़ा सा यहां पर y का power 1 है यहां पर 2 है यहां पर 1 है यहां पर 1 है यहां पर 1 है तो गुड़ा करने पर जो सभी समान समान हैं उनकी घाते जुड जाएंगी और जो असामान चरह है उसकी घात नहीं जुड़ेगी वह वैसे का वैसे ही अलगफ अलग घ्रले पड़ा रहलेगा अकेले में देखो जैसे यह घ्र यह फ़ात एक है इसकी इदो एक इनकी क्या होगी आपस में गाते जूड़ गई, दो एक तीन एक चार और यह बैचारा जड़ अकेले था यह अकेले ही बगल में कहीं किनारे पड़ा रहेगा यह किसी के साथ जुड़े उड़ेगा नहीं वह से देख लो जैसे वालेंटाइन दे में पार्क में जाओगे तो जो जोड़ी-जोड़ी वाले हो तो आपस में आड़ा नहीं है तो इनके देखzub इनके समान पत्रत ताहत्त थे वाई इस इसमें भी था वाई इसमें भी था वाई इसमें वीधा ए आपस में लेकिन यह जड़ अकेला था इसमें और कहीं कोई जड़ नहीं था दूसरा तो कि लिए क्या हुआ इसकी ग hm lying नहीं जुड़ी यह वैसे का वैसे रहा गया जैसे था वैसे ही अब चलिए आगे अगर मैंने लिखा यहां पर तीन एक और तीन लिखें यक्स्ट का पावर 5 into x into x का पावर 7 into x का पावर 1-2 अब बताइए ये कितना आएगा आमिप सींग पहले पढ़ाई कर लीजिये फिर बताते हैं कितना आएगा दिखें मैं बताता हूँ जहां दिछी आप लोग ये 13 है ना 13 है इसमें और किसी में कोई भी नमबर नहीं दिखे रा कउड़ांक में Emily TC में 9mm कुरूंक में इसमें 1 एसमें 1 है 1 है और सब में 1 और यह 13 का 13 ही रहीगा क्योंकि 13 का किसी में करेंगे तो यह 13 ही रहेगा तो यह 15 O यह वाला ओ रुखजब है यह वन है न यह वन भी इसमें जूड़ जाएगा फिर यह सेवन41 जूड़ जाएगा और फिर यह माईनस का टू है यह जूड़ कानी पूड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है तेरास की घात पावर 16 आ रहा है किसका इनका नाम है पूजास्री पूजास्री बहुत अच्छे कि यह पांच-पांच-दस एक ग्यारा ग्यारा साथ अठारा अठारा में से दो घट जाएगा तो लाएगा हो 13 यक्स घात 16 आएगा समझ में आ न यह माइनस में थी घात इसलिए घट गई याद रखना यह होता है मल्टीपल यह होता गुड़ा ठीक है समझ में आ रहा न सभी को आ रहा तो बोलिए हां और कलास को लाइक करिए पहले आप लोग लोग लाइक नहीं करें बिलकुल अंदर से दिल तो पहले भी टूटा है जो कुछ बचा कुछा है थोड़ा मोडा ओभी टटनी बना दे रहे लाइक तो करो नहीं जल्दी से सभी साथी फटा पट लाइक करेंगे तभी आगे बोलेंगे कुछ अब हम तो बोलेंगे नहीं अब वैसे भी बोल चाल बंद है जल्दी करो भाई फटा पट अभी कुछ लोग सोच रहे हैं जल्दी करो भाई सभी सभी जितने भी साथी जुड़े हैं फटा फट लाइक करेंगे सेशन को और अपने दोस्तों में तो कम से कम सेयर कर दीजिए आज तो कर दीजिए जल्दी करिए आगे बढ़ते हैं तो आप लोग यह मल्टीपल करना सिख गए कुछ क्विस्चन्स भी हम आपको दिखाएंगे बुक में से एक मिनिट वह चटनी ना बनाओ लाइक करो जल्दी से हैं क्या था इसमें मल्टीपल ना कि इसमें इतना ही था जोड़ना घटाना ही था फिलाल गुड़ा था नहीं आपके सिलेबस में फिलाल मैं पढ़ाये देता हूं ठीक है तो जैसे अगर मैंने अब पूछा कि तीन एस गहाद पांच इन्टु एक्स वाई इन्टु जड़ इनका मुल्टीपल करेंगे तो क्या आएगा तरीका मैंने बता दिया है सब कुछ आपको बता दिया कुछ बच्छा नहीं कूछ इए और बताईए क्या आएगा देखे बहुत सिंपल सा है ज्यादा फे ज्यादा कुछ्चन करवाते हैं तो तुर्णा टाइम तो लगता ही है भई कौन आई है देखो यार नंबर नीचे चल रहा न भईया जिनको इंक्वारी करना उस पर कांटेक्ट करिए निवेधन है यहां पर कमेंट में सब रिपला है इसकी भी वन उनने बताया था जिब बरिवल्स इक्वल होते हैं तो उनकी घातों को आपसमें जोड लिया जाता है और कुदांक का गुड़ा करेंगे वन में तो देनी रहेगा इसका गुडांग भी वन है तो देनी रहेगा एकस का पावर यहां पर 5 है यहां पर 1 है, तो यह हो जाएगा यकस का पावर 6 यह का 1 है, जड का भी 1 है, तो यह वाइ का 1 और जड का भी 1 यह अंसर हो गया समझ मैं आया ना चले, आगे बढ़े अगला देखिए अब आप लोग मुझे लगता है कि गुड़ा करना तो सीखी गए हैं थोड़ा सा और एक इक स्टेप आगे बढ़ा देते हैं नहीं बहुत ज्यादा हो जाए कि मुझे लग रहा है डी एलेट के अनुसार तो नहीं सही है बहुत ज्यादा इसमें कुछ अलजेबरिक एक्सप्रेशन का जोड़ना घठाना दिया गया भाई उनको देख लो ठीक है चलिए पोजिशन पर आईए 3A प्लस 2B में 6B प्लस A को जोड़ ये पताई ये कौन-कौन जोड़ लेगा 3A प्लस 2B में 6B प्लस A को जोड़ना है कौन-कौन जोड़ लेगा ये बताओ देखे ये भी एक अच्छा कुश्चन है परिक्षा में ऐसे कुश्चन पूछे जाते हैं डियलेट वालों से देखो भाईया समझो पहले थोड़ा सा जैसे अगर मैं कहूं कि तीन में साथ को जोड़ो या फिर साथ में तीन को जोड़ो तो मुझे नहीं लगता कि दोनों में कोई अंतर है अब एक कमाचा मारना ही है तो इस पर मारोगे तब हो उतने मज़ाएगा इस पर मारोगे तब हो उतने मज़ाएगा तो कोई फरक नहीं पड़ेगा वैसे ही लेकिन अब इसमें इसके अलावा यहां कहीं नहीं मारना और कहीं नहीं अलग हो जाएगा तो देखो समझो इधर भी लिखा और प्लस का साइन लगाके इनका सीरियल बदल देंगे ये और धन ये 6B प्रेकट लगा दीजिए तो साथियों ये कोश्टा खुलेगा तो 3A हो जायागा प्लस 2B हो जायागा और प्लस A प्लस 6B और क्रिया पूरी करेंगे अगर जल्दी से आंसर लाना है तो एक ही लाइन में हो जाएगा लेकिन हमें जल्दी नहीं करना है जो ये सजातिय पन है आपस में जूड़ जाएंगे तीन में जूड़ेगा तो 4A 2B में 6 भी जूड़ेगा तो धन 8B ये आंसर हो जाएगा फाइनल में ये आपके परिक्षा में DLA में पूछा गया प्रसन है 2018 में पूछा गया था फ़र्स समेस्टर में परिक्षा में क्यों भाई कर लेंगे कि नहीं हां अभी कर लेंगे ना कोई दिक्कत नहीं ना चलो 9B का स्क्वाइर माइनस से बन में से बी का स्क्वाइर घटाईए तो ये घटा के बताईए कितना आएगा कितना आएगा सब्ट्रेक करिए देखिए इस तरह के अभी प्रसना आपके परिक्षा में आते हैं इसलिए मैं करवा रहा हूं यहां पर हल लिखिए इनको ऐसे लिख दीजिए पूरे इजट के साथ जैसे भी थे इसको घटाना था माइनस का चिन लगा के इसको ब्रेकट में लिखेंगे याद रहे कि ब्रेकट चरूर लगाना यह नाइं बी का स्कॉयर माइनस सेबन ऐस्का कि जैसा जातिये पद अमसमें घट जाएंगे तक गुड़ां गड़ां घटा आपको पता है है कृ107 सवाइन हो पर थेहें एसमेंन से लोकिन को नहीं समझ में आया कि 몫फ मनें था है इसने कॉल्सीक यह कुंहार ridge पर तो छावट 6 जरसे अगर मैंने कहा कि 15 x का पावर 5 y में से 7 x y घटाईए, कितना आएगा? इसको घटाएंगे तो कितना आएगा? मैं बताता हूँ, यहाँ पे समझो भाईया, यह 15 x का पावर 5 y माइनस यह से 7 x y यही आंसर आएगा, यही घटेगा ही नहीं, इसका आंसर यही आएगा लक्षमन जी वही तो बता रहा हूँ, यहाँ से देखो तो पक्का आएगा, सब को आएगा समझ में, ठीक है? जलो आगे बढ़े, योगेन सिंग तो यह हो गया आपका घटादा हो गया? जोड़ना हो गया? इसी तरह का इसमें एडिसन भी ऐसे ही होता, same to same तीन पद में भी देख लीजिए, चार यक्स धन तीन वाई, लिखिए चार यक्स धन तीन वाई, आठ प्लस दो यक्स और इसमें एक पदा और भी है, अजीब टाइब का है, वो कहा आगया मिल जाब भई, जो वाई माईनस पांच को जोड़िये, सभी को जोड़िये बताइए इन तीनों पदों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा? भई मुन्ना को नहीं है, काये को गाली दे रहे हैं? खहरे है कि मुन्ना मानोगे कि नहीं, गाली दूँ, मैं गाली भी अच्छी दे लेती हूं और मुह नाक सब तोल दूँगी अच्छा है, ऐसा ही होना चाहिए मुन्ना कुमार को बला कर दीजिए पांच मिनट के लिए और अगर ये पांच मिनट के बाद ना माने तो इनको गाली देना शुरू करोपे, ठीक है पताए कितना आएगा? कितना आएगा? आएए बताते हैं, देखिए ध्यान दीजिए ये 4X प्लस 3Y इसमें जोडना था तो आप बीच में प्लस का साइन लगाओगे 8 प्लस 2X देखिए अगर जोडना है तो अकसर ब्रेकट लगाने की जरूरत नहीं होती है ठीक है? अगर घटाना होता है तो कोश्ठक जरूर लगाते हैं तो ये जोडना था 2Y माइनस 5 क्योंकि घटाने में ब्रेकट नहीं लगाओगे तो अंसर गलत हो जाता कहीं कहीं जो जो सजातिये पत हैं आपस में जूड़ जाएंगे 4X में 2X जूड़ जाएगा कोई और X वाला है क्या? नहीं है न? तो ये कितना हो जाएगा? 6X हो जाएगा 3Y में ये 2Y जूड़ जाएगा तो ये हो जाएगा 5Y और ये 8 में ये 5 क्या होगा? जूड़ेगा की घटेगा? जूड़ेगा की घटेगा? ये प्लस है ये माइनस है वही इन दोनों में क्या होगा? अकरसान होगा न? कि यह जानते हो कि नहीं हो प्रफिक्स पढ़ें कि नहीं और फॉजिटी बार नेगेटिब चार्ज अब उसके बारें बात में समझाएंगे चलो तो उनों का चिन अलग-अलग है तो यह आपस में सब ट्रेक होंगे जुड़ेंगे नहीं तो यह घड़ जाएगा प्लस का तीन आएगा जो इसमें फिजिक्स वाले होंगे 12 में मैच से पड़े होंगे वो अच्छे समझे गए होंगे कि वालोजी वाले होंगे तो वो कुछ और भासा समझे होंगे तो यह फिर सही है ना चार में दो यक्स जुड़ा तो छे अक्स और यह तीन और यह दो पांच वाई हो गया और यह तीन हो आप लोग कर लेंगे ना इस तरह से अब एक मैं कुश्चन दे रहा हूं उसे करके बताईए नेहा बर्मा जी बताईए बिलकुल बताईए मैं देखता हूं यह लो भाई लो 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 कुश्चन लो बताऊ पोरे प्लस फाइब भी में से दीने प्लस टूबी घटाईए कि इनको घटाईए आपसमें फटाफट कितना आएगा कि कहला बात से हो लेकिन आप अपने घर में बैठे रहा हूं क्योंकि बाहर बड़ी ठंडी है अजीर चिंग आप बहुत पुड़ा करकट लगायों नाम में आगे पीछे इसलिए थोड़ा सा कम अच्छा लग रहा है आप पीवियार स्टडी अप्लीकेशन डाउनलोड करिए और अप्लीकेशन में जा करके ना आप बेसिक मैट्स बिल्कुल जीरो लेबल से सीखिए ए एक बार जरू डाउनलोड करें आप सभी पीवियार स्टडी अप्लीकेशन प्लीकेशन प्ली स्टोर से आप तो इसमें बोरिंग सी लगने लगी मुझे लगता हो जाया का कर लोगे ना आप लोग नहीं हाँ बर्मा जी ठीक है योगेन सिंग डौली राजपूद पी में से ची को घटाईए पताईए क्या आएगा बड़ा गजब सा सवाल है पी में से पी को घटाईए क्या आएगा घट जाएगा कि नहीं हुँ कि दृद्धारी दृद्धारी सब बताया जिसे बाइनरी बोलते हैं सबस्षाहिं कैड़ा मिश्था का सभी थक और मृषिये गत Gwen लिख इंड़े अनूपवां गजय है कूँछ जो नहीं घड़ सकता उसको क्या करते हैं जैसे देखिए जब हम लोग छोटे थे स्कूलों में पढ़ते थे किसी के घर में किसी गार्जियन की डेथ हो जाती थी कुछ कड़बड हो जाता था स्कूल में कंडोलेंस होता था ना पर एक मिनट का सर जी सोक करने को बोलते थे फि तो यह आपस में क्या करेंगे घटेंगे तो नहीं लेकिन गटने का नाटा करेंगे मतलब चीन लगा के इसी तरह से अगर कुछ भी बोला जाए जैसे कहा जाए कि 9x y से कि आख सुभाई घटाई यह तो क्या यह भी ऐसे होगा हिंदी में राइटिंग तोड़ी अच्छी नहीं है इंगलीस मुझे आती नहीं है पक्यल मैथ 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 इंच्छी है कि इतना आएगा कोई कह रहा है कि आप में चार्ज लगता है कोई बीना चार्ज के जिंदगी नहीं चल रही है पहरारू लड़ीका नहीं नहीं लेकिन तब जिंदगीया तो आया हमाए कुछ तो लगेगा ही ना जलो फट से बताओ कितना आएगा देखिए यह उसकी तरह नहीं है इसमें समन्ता है यह दोनों सजातिये पद हैं अगर पढ़े हो तब यह नाइन यक्स वाई माइनस यक्स वाई इनको घटाएंगे यह गुडांक आठ है इसका वन है यहां पर कुछ नहीं है तो यह आठ यक्स वाई आएगा समझ रहो ना आप लोग मुझे लगता है कि आप सब समझे गए अब कुछ नहीं बचा है कुछ क्विश्चन देते हैं लिख लिजिए दो यक्स वाई एक्स में चलो जोड़ो पटा पट जोड़ यह जोड़ यह सबको पहला है दो यक्स में दो एक्स में फोर एक्स कितना आएगा जोड़ के बताईए देखे यह आपके समस्टर सिलेबस का है जो मैं पढ़ा रहा हूं डी एलेड वाले बिल्कुल इसमें नजर अंदाज मत करना जिनको नहीं आता है मैत्स में पूरे पचीस में पचीस नंबर मिलते हैं पाइक लगने की बात तो भूल जाओ मैत्समेटिक्स में बिटीसी में फुल नंबर मिलता है ट्वंटीफाइब में ट्वंटीफाइब मिलता है बद सिर्फ और सिर्फ दिलेबस पढ़के रेडी की रहों और इससे थोड़ा अगल वगल भी इनको भी जोड़िए एक बटा दो यक्स वाई और धन एक बटा दो यक्स वाई एक बटा पांच यक्स का स्कॉाइर वाई प्लस एक बटा साथ यक्स स्कॉाइर वाई प्लस तीन यक्स स्कॉाइर वाई इनको भी जोड़ना जिनको सीधा सीधा गिंती को जोड़ना आता है वो इसको कर लेंगे जिनको जोड़ना गटाना पहले से नहीं आता क कि इनको कैसे करेंगे कर लेना है थोड़ा थोड़ा वफरिंग हो रहा है तो आज कलास बहुत बड़ी नहीं चलेगी अब यहीं पर इंड करेंगे मुझे लगता है कि यह सब हो गया जोड़ घटाना गुड़ा भाग यहां इसमें और भी दी यह वह सब बताया नहीं आ वेकलन भी और बैकलपिक भी दी गभाए रुक जा एक मिनट एक पदिये बंजेकों का वेकलन वेताई ना बताई कोई मतलब नहीं है जैसे इनको मैंने जोड़ने को बताया था ना ऐसे ऐसे अगल बगल में तो बगल बगल में भी जुड़ जाते हैं निच्चे उपर भी जुड़ते हैं देखो कैसे इनको जैसे अगर मैंने कहा जोडने को ना इनको जोडने का ये भी एक तरीका है ये बगल बगल में है कि इनको एक तरीका ये भी है इनको निच्चे उपर करके भी जोड़ सकते हैं एक के उपर दूसरे को बिठा दो यह ऐसे दो एक्स की नीच्चे 4x को लिखतो ऐसे अब भी ये 6x आया ये दो तरीके से इनको कर सकते हैं समझ में आने सभी को ये तरीका होता है फटा फट लिख लिजिए कुछ भी डाउट है कुछ भी कहना है तो बताईए फिक है समझ में आने सभी को इस तरह से अप लोग करेंगे कुछ हम यहां पर अभ्यास प्रस्ण दे रहे हैं आप लोग उन्हें लिखिए और घर से जरूर करिएगा जूकि आप लोगों की मांग होती है कि भाई आप अभ्यास प्रस्ण नहीं देते हैं मज़ा नहीं आती ह तो मज़ा आनी चाहिए थोड़ा बहुत ना जिसको ज़्यादा मज़ा लेनी है वो जा करके अच्छरा के सारी पवन और गंगना रनावत को देखें समझ रहा हूं ना चलो देखो इधार इनको पढ़ने में थोड़ी बहुत चाहिए वो इधार आ जाएं लिखिए 4A प्लस 3B और प्लस 1 वो 7X प्लस A में जोड़ी ये लिखिए है तो अलग तरह का ये लेकिन आप जोड़ के देखना दूसरा 3X प्लस 9 में 7X और ये ऐसे वो जोड़ी ये इनको जोड़ी ये आपस में 3X और ये 5X धन एक इनको क्या करिए गुड़ा करिए अब अब लगता इस तरह बला नहीं बताया हूं ना हूं अगला देखिए हाई पे प्लस सेवन कि तथा कि तूए माइनस फाइब को घटाई ये इनको क्या करिए घटाई आपस में तिक हैं प्लस नाइन एक्स वाई प्लस यक्स वाई प्लस यक्स वाई को जोड़िये इसमें और कुछ था नहीं आपका ये चैप्टर खतम हो गया पता नहीं क्या हुआ इसमें देखने दीजिए इसमें दोनों तरह के लोग हैं कुछ लोग हैं जो ये सारी चीजें समझ गए हैं कुछ लोग हैं जो नहीं समझें हैं ये थोड़ा सा अलग है मतलब इसे कुछ जादा ही समझने की जरूरत है क्योंकि ये जल्दी से समझ में नहीं आता है एक्चुली ये बात करें तो अलजेब्रा में आता है एडवांस में थोड़ा सा तो चलिए इसमें हम थोड़ा सा और भी आगे आज पता देते हैं अब्यास प्रस्न करवा देते सील्पा केसरवानि जी गुडिबनिंग सब्तम जी गुडिबनिंग, आप लोग ये बताईए कि आप सभी को टेबल कितने तक याद है पहाडे, इमांदारी से बताईए तब तक हम इसको रेडी नहीं करते हैं। कि आप लोगों को टेबल कितने दग्याद है कि आप लोग कहेंगे इसमें इसका क्या मतलब है टेबल हो बलका मतलब है अगर आपको मैट्स पढ़ने है न चोटी-चोटी चीजें आपको पता होनी चाहिए कि एक और भी सवाल कर रहे हैं ज्यान से सुनिये अगर मैंने कहा यह तुरंद असी और नब्बे की बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं हैं कितनी हैं यह चोटी-चोटी बातें आपकी जुबान पर रहनी चाहिए जैसे कोई आप से आपका नाम पूछता है तो आप पट से बता देते हैं वैसे जट से आपको बताना चाहिए कि देख रहे हैं इसे जुड़े हैं क्या कहें कोई 22 बता रहा है कोई 40 बता रहा है मतलब ऐसा लग रहा है कि इनके असुरारी से किफ्ट आया ही तो आ कहीं जाने दो चलिए आगे बढ़ते हैं आज क्या है टॉपिक तो फिलहाल अलजेब्रा कही चलेगा कुष्टन जो पूछा था वो मैं सब करवा चुका हूं लाइब नंबर आ 27 है कलाफ नंबर 27 है क्यों 27 है कि क्या है भई 27 ही यह ना ठीक है ओके तो मैंने यह जो पूछा था पहले उसका जबाब दे देते हैं क्योंकि कुछ चात्र इंतजार में होंगे कि बताया जाए वैंने पूछा था कि 80 और 90 इनके बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं हैं अभाज्य संख्याएं के बारे में आद तो नहीं पढ़ाएंगे लेकिन इसका जबाब देते हैं देखिए एक्चुली जो संख्या कम से कम दो नंबर से पूर्टा डिवाइड हो जाती है वह भाज्य संख्याएं कालाती है मिनिमम दो से लेकिन उसमें वन को नहीं गिनते हैं क्योंकि वन से तो सारी नंबर डिवाइड होती हैं पूरी तरह सुन लिजिए वह संख्या जो वन से और खुद से मतलब जैसे 8080 की बात करें तो 80 खुद से अपने आपसे पूरी तरह से डिवाइड हो जाए और भी किसी एक संख्या से फुली डिवाइड हो तो वह भाज्य संख्या कालाती है ठीक है कुछ लोग जैसे 87 हो गया 87 हो गया 21 हो गया 33 हो गया 99 हो गया इनको भी अभाज्य समझ लेते हैं यह उनकी बहुत बड़ी भूल है समझ रहे ना तो इसमें अगर हम बात करें 80, 80, 82 मुझे लगता है कि 83 यह क्या है अभाज्य संख्या है 84, 85, 86, 87, 88, 89 और यह 89 है क्यों सही है ना और कोई भी संख्या अभाज्य नहीं है इसका सही जबाब था दो इन लोगों ने दो बताया था उनका सही है 80 और 90 की बीच में सिर्फ और सिर्फ दो अभाज्य संख्या है ठीका कितनी है दो अभाज्य संख्या है अभी नीज पटेल, ओनू, पामेडी मौज, भूख लगी है अच्छा अभी लंगर परोसेंगे बैठे रो हां दिल थाम के बैठो लंगर मिलेगा भी चलो तो आगे टॉपिक पर बढ़ते हैं, अलजेबरिक एक्स्प्रेशन के बारे में कलचर्चा हुई थी, तो आप लोग मुझे इसका जबाब फटा फट बताए इमांदारी के साथ, पूरी इमांदारी से, सिद्दत से, पौफादारी के साथ बताएए अगर हम इसका मल्टीपल करने को बोलें, तो क्या हैगा? आप कुछ भी कर रहे हैं, अगर आपको मैच सीखना है न, ये सब के लिए हैं, ये माश्टर कलास है, सब के लिए हैं, पताएए जल्दी करिए जो बात चीट कर रहे हैं, इनको सर बलक करिये, आप जल्दी जल्दी, जो भी फाल्तु की बात चीट कर रहे सुन रहें, तुरन्त, बिल्कुल कुछ नहीं पूचना, पुछ नहीं बोलना है, फिर पढ़ने वाले रहेंगे, दो ही रहेंगे, वो ठीक है, चलो ठीक है इसका जबाब जो सबसे पहले दिया मैं कमेंट उनका देख पा रहा हूं आईए हम इस पे चर्चा करते हैं आगे बात करते हैं कल मैंने इसके पीछे भी कुछ और छोटी बाते पढ़ा था जैसे माल लेते हैं कि 3 नहीं 13 लिख लीजिए अगर मैं इसमें बोलूं कि A B का स्क्वाइर का गुडांग क्या है तो क्या होगा बताइए बताइए ये छोटी बात है साथियों मैंने ये भी बताया था कि जो वरियबल्स होता है यानी चर्पद होते हैं उनके साथ में जो भी नंबर लगा होता है यानि constant लगा होता वही क्या है वही उसका गुडांग होता है तो अगर इसमें हम AB का गुडांग की बात करें सबसे पहले पूजा मिस्रा जी ने जबाब दिया है अनुपम दूसरे नमबर पर है और रैसमी सिंग तीफरे नमबर पर ठीक है तो 13 है क्योंकि इनके साथ में लग से देखा उसका गुडा अलग से करते हैं कि समझ रहे हो ना इसमें दो लोग है प्रेकट के अंदर तीन प्लफ नौ एक्स ऐसे हैं कि जैसे कोई गार्जियन है इनके दो लड़के है एक का नाम सोनु है अब इसमें कोई मोनु सोनु होगा तो अगर याना नहीं है तो अगर करता है कुछ भी चीज तो सोचता है को सिस्काइब दोनों के लिए हो अगर किसी की दो बेटियां साधी में वह फोर्वीलर कार दे रहा है अगर एक को दूसरी को भी देता है ना अगर नहीं देगा तो बात कर बड़ो जाए तो वैसे क्या है इसमें अगर हम मल्टीपल करे तो तीन एक्स स्क्वायर का गुड़ा तीन में करेंगे इनको बगल में लाके निप्टा लेते हैं यह ऐसे ठीक है नंबर का नंबर में multiple होता है तो 3 का 3 में हो जाएगा तो 9 हो जाएगा और 1 का square ऐसे ही रहेगा ठीक है 9x का square सुमित पांडे को बलाग करिए सुमित पांडे समझ पैए इस पे कोई effect नहीं पड़ता है क्योंकि इसके साथ में कोई परकार का variables नहीं है तो वो नंबर पर कोई effect नहीं पड़े तो यह 9x का square हो जाएगा यहां पर लिखेंगे लेकिन अभी कहानी खतम नहीं हुई मैंने कहा था कि जब करेंगे तो दोनों में करेंगे तो अब 3x का square का गुड़ा 9x में भी करेंगे बीच में plus का sign था तो plus वैसे ही लगा दिया जाएगा किसी को कोई doubt नहीं न आईए अब 3x का multiple करेंगे 9x में इतना ठीक है तो साथी मेरे क्या करेंगे तीन का गुड़ा 9 में करेंगे तो यह 27 हो जाएगा और यह x का square है यह x का power 1 है यह क्या होंगे आपस में जूड़ जाएंगे क्या जूड़ेंगे भातांग जुड़ जाएंगे मैंने बताया था कि गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है multiple करने पर जो उनकी power होती अपस मेट हो जाती है तो ये एक घात और ये दो घात जुड़के तीन घात हो जाएगी तो 27 यक्स का power 3 आएगा ये इसका final answer होगा अच्छा इसमें कितने लोग ऐसे हैं जो इसको पहले से जानते थे ऐसे कर लेंगे कितने लोग हैं इमानदारी से बताना अगर आप जानते थे तो आप ये लिख के कमेंट करिए और नहीं जानते थे तो नो लिख के कमेंट करिए चलड़ी करिए ठीक है इतना हो गया इसको हम दुबारा से इसलिए पढ़ा रहे हैं क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा सा अलग है और ये बच्चों को साथी जो हमारे जुड़े हैं उनको थोड़ा कम समझ में आते अब इनी इस पटेल नहीं जानते थे इनका नाम है इतना खतरनाक फिक है जिनको भी नहीं आती वो सीख जाएंगे बिल्कुल दिल थाम के वैठिये सब आएगा टेंसन मत लीजिए बस एक उम्मीद बनाके रखिए है ना समझे रहना उम्मीद जिंदा रहनी चाहिए बस होसलों के तरकस में कोशिसों का तीर जिंदा रखना होसलों के तरकस में कोशिसों का तीर जिंदा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में लेकिन सिरफ एक बार जीतने की उम्मीद को जिन्दा रखना और एक ही उम्मीद पे सब कुछ मिल जाएगा आईए इधर साइड में आईए तो यह हो गया यक्स का पावर माइनस का फाइप अगर इसका मल्टीपल कुछ ऐसा हो रहा है तो क्या आप लोग कर लेंगे क्या आप लोग कर लेंगे पताइए प्रेस मिसिंग ठीक है आप तो समझ में आ गया तरेस बहुत अच्छे देखिए आप लोग कलास को लाइक नहीं कर रहे हैं यह दोखा है सिर्फ इस महीने लगातार दोख है मिल रहा है क्यूं भाई आप लोग को क्या चाहिए पटापट कलास को लाइक जरूर करिए आप लोग आयसा नहीं चलने वाला है देखिए इसको भी आयसे ही करेंगे पहले यक्स का पावर फाइब का मल्टीपल इसमें करेंगे फिर यक्स का पावर यह माइनस फाइब का मल्टीपल इसमें करेंगे तो यक्स का पावर माइनस गुड़ा करने पर घाते क्या होती है जुड़ जाती है तो साथियों यह यक्स का पावर माइनस का पांच और यह इसमें वन जुड़ जाएगा यह क्या आएगा एक्स का पावर माइनस का फोर आएगा ठीक है clear तो यह हमने multiple इसमें किया तो यक्स का पावर क्या आया 4 आया और वो plus minus किसमे माइनस में आया याद रखना अभी सिर्फ और सिर्फ इसका multiple सिर्फ इसमें हुआ है अब यक्स का पावर 5 का multiple इसमें भी करेंगे अगर किसी को समझ में आ गया तो जल्दी बता दो इसमें भी करेंगे ध्यान से देखना जब इसका multiple 2 में करेंगे तो यह हो जाएगा 2 एक्स का पावर minus 5 पीच में जो प्लस का साइन या जो भी साइन था इसके साथ में इसके पहले plus था तो इसके पहले भी plus था इसलिए हाँ प्लस रहेगा तो 2 एक्स का पावर माइनस 5 आया समझ में उसके बाद आगे समझना यह तो इसका multiple इन दोनों में हो गया बारी-बारी लेकिन अभी वन भी तो बचा है वन से भी पूरे में सब में बारी-बारी से पुड़ा करेंगे ठीक है तो वन का multiple एक्स में करेंगे तो साथी मेरे यक्स हो जायगा वन का multiple ूं में करेंगे थे टू हो जायगा अब आप लो मुझे यह बताओ किया इन्में कोई सजातीय吧 हैं जिनको जोडा घटाया जा सकता है पताइए क्या इन में कोई सजातिये पद हैं जिनको जोड़ा घटाया जा सकता है कमेंट में सबका देख रहा हूं यह चुटका समबाइल लिया हूं यह किसी में दिख रहा है सुमित दीपेंद्र है कोई बोलो फटाफट बताओ नहीं न ऐसा कुछ नहीं है अहीं इसका गातो का लग है इसकी अलग है सब अलग-अलग यह तीर गाउं मेर जा रहे हैं कहीं कुछ ने जुड़ने वाले आनसर साइगा बताएगो अर्चना देवी ये क्लास में ही प्रेक्टिस होता है ये प्रेक्टिस ही हो रहा है इसी में सब हो जाता है क्लास में अलग से कुछ नहीं करना पड़ता है किपने वालों की कभी यहीं होती एक हार भार फेल हो जाएंगे दुबारा ट्राइक करना नहीं बिल का मतलब कोईश्चन गलत हो जाए तो आगे बढ़ा जाए फिर इसमें कुछ अलग तरह के भी प्रस्न करना चाहिए थोड़ा सा रुकना कुछ कुछ कोईश्चन देखता हूं जो आपके काम के हैं तो कल देखा आई था अमिट सिंग बच्चा आप ही की सरकार बनने वाली है बाबू आप ही के बने गया अब दूबारा मत पूछना चलो इसमें बहुत चोटे-चोटे कुश्चन दिए गया है बहुत चोटे-चोटे दिए अगला चैप्टर में सरकल चलेगा चैप्टर नंबर टेन में सरकल और लाइन सर्फेस हो गएरा जो है यह सब पढ़ाया जाएगा ठीक है आईए अब हम बात करते हैं जैसे मैंने लिखा तीन यक्स का स्कॉाइर प्लस नो और प्लस यक्स का स्कॉाइर यह कितना पद ये है बताईए यह कितना पद ये बहुत पद है दिन पद ये है दुई पद ये है या पांच पद ये है फटा-फट बताईए अगला य कि यह भी बताईए कितना पति यह है एक्स प्लस वन प्लस वाई प्लस जेड तो पाइए तुरेश चैंदर रीती देवी हाहां मैं सब को देख रहाँ सब को देख रहाँ सब लोग अच्छे लग रहे हो मुझे दूल के वैठे हो चलो कोई दिक्खत नहीं गुलसन बोल रहे तीन है ठीक है देखिए इसमें ये दोनों सजातिये पद है क्योंकि इनकी घाते बराबर है और चर भी बराबर है ति आपस में जूड़ जाएंगे तो भाई सहाब अगर ये जूड़ेंगे ति ये हो जाएंगे 4x का स्कॉयर और प्लफ का 9 अब इसमें कु मनफ की चार में WOO हुथ महार सबसारी अक्टिविटी हैं जो मैंने बताय कुछ कि कौमन नोगों पेमें दोस्ती हो जाता ओझाताई है थ surrounds us है प्यार भाई हो जाती पताया में पढ़ाया था इनकी घाते बराबर हैं कि रचेखिए जूड़ जाते हैं और तुम मिलि के क्या हो गए हम और सालों है कि यह नहीं यह जाती धर्म इनके शंसकार इनके बे कि यह कि यह तन अद नहीं कुछ नहीं होगा तो तीन चार पदिये च're इसे चर पदिये नहीं क्या वोलेंगे चतुर्थ पदिये नkas 3,4 पधिये बेंजक जिसे परकार पिद्धिये बोलते हैं उससे जदा अगर होता बहुपद बोलते हैं इसमें पॉल्लीनोमियल जो अच्छी को समझ में आ रहा ना उच्छ दिमाग में घुच्राइगे नहीं थोड़ा बहुत भुजारा धुब अगर बुछारा तो पताईए हां हां आरा समझ में आ रहा है चलिए आगे बात करते हैं इधर साइड में आईए और देखते रहिए कि मुझे लगता है कि आप लोग यह समझ गये होंगे तो इसमें अगला क्या है तल तल खंड रेखा बिंदू यह सारी चीजे हैं यह कौन से मुसीबात आ गई भाई इनको वाइस क्लियर नहीं आ रही मुझे तो सब सुनाई पढ़ रहा है अब क्लियर है सुमित अपना कान में थोड़ा तेल ओल डालो खोद लो डंडाउंड़ डाल के थोड़ा साही कर लो हां चलो आएगा चलो चलो ठीक है ठीक है तो एक बात यह बताई और अपान फाइब एक्स वाई का स्कॉर ठीक है प्लस वन अपान थ्री और यह एक्स का स्कॉर वाई और इसके साथ में मानलो यक्स भी है तो इन दोनों को जोड़ेंगे घटाएंगे या जो भी करेंगे तो कितना आएगा बताईए यह कुश्चन है कितने लोग हैं जो इनको कर लेंगे बहुत ही सिंपल साइस में कुछ है नहीं जादा लेकिन जो हम बता रहे हैं वही है बस पताईए आकणों का प्रबंधन प्रिक्टोग्राप भी पढ़ा था इसके पीछे परसेंटेज भी पढ़ा है अब रिवीजन ही करना है ठीक है एक दो चैप्टर बचा है उसको करवा के सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है देखिए मैं बताता हूं यहां आईए यह तो सिंपल सा है इसे वैसे ही लिख देंगे वन अपान फाइब एकस वाई का स्कॉयर प्लस इतमें यक्स का स्कॉयर है नीचे भी यक्स है यह आपस में कहें एक प्रकार से तो कट जाएगा बच्छे कटता नहीं है घाते घट जा इसमें गुड़ा होगा पांच का इधर होगा यह हो जाएगा कितना दीन एकस वाई का स्कॉयर प्लस इह पांच एकस वाई इनका आपस में क्रास मल्टिपल हो जाएंगे यह पांतियाई 15 अब इसके आगे यह जुड़े घटेंगे नहीं क्यों नहीं जुड़े घटेंगे क्योंकि इनकी घातें अलग अलग है इनमें यक्स है वाई है इसमें भी यक्स है वाई है इसमें तो यक्स की घात वन है इसमें भी वन है लेकिन वाई वाला गडबड कर रहा है वाई वाला गडबड कर रहा है इसमें इसकी घात दो है पर इसके एक है इसलिए आपस में नहीं जुड़े घटेगा यह अंसर हो जाएगा या फिर इसी पर छोड़ देंगे ठीक है जल्दी करवा देंगे कोई दिकत की बात नहीं है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ओके जब कलास लाइब नहीं होती अगर यह प्रिमियर वीडियो भी आता है आपने देखा होगा आपको देखना चाहिए किसी भी तरह का वीडियो आ रहा है या कलास आ रही उसे आप इग्नोर ना करें क्योंकि वह बड़ी महनत से बनाई जाती ह आपको लगता है कि अगर लाइब नहीं है अगर कभी बिडिव पक्रिक हो रहा है किका है कि अच्छा एक और सवाल मताइं है सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या यानि प्राइम नंबर क्या है निट्टो गराप पढ़ाया गया था र Sumiji अभी सायद कलाफ 24 oh यद 23-23 में देख लिजिए पढ़ाया गया था पूरा चैप्टर एक वीडियो में पढ़ाया गया सै फिक्तो हश्ञाली से region नien हाज टारीं दो तो है अनुपम का तो आ रहा है और हाउ टू पॉजी सन फ्लास नामें खतरनाक है पढ़ना ही गलत है चलो है तो सबसे चोटी जो अभाज संख्या वो दो है जो लोग वन को बोल रहे हैं यह विरादरी के बाहर है इसके बारे में बहुत और यहांए पर में बहुत जगासे कमतार जरुकर करते ते कुछ वए्ससे कंपया एक यह यह है यह है प्लुल और राजवर्साशा नगरीं मेरे में रामचंद्रजी की पूजा करते थे और यह हैं कि यूंकि सम संख्या है और बागी कोई बी संख्या कर तुम अगर है तो बहुत कूछ हो गया क्या प्ल Eg ले कि इस तरह के सारे पद आप लोग कर लेंगे सब कुछ कर लेंगे न कि देखिए समझिए यहां पर कि इधर साइड में आईए कुईस्चन दिखिए एक वटा तीन यक्स का पावर पांच वाई जड़ यह जड़ है जड़ जब्रा जब्रा मतलब गदाहा चलो तो यह का है भाईया यह नाइन है यक्स का पावर फाइब और वाई प्लस यह तीन अ कि इसको अगर में मटिपल करें लोग कर लेंगे कुलिये इस कितने लोग कर लेंगे बोलो ना बाई बोलो ना बाबुर जाल जल्दी जल्दी चलो सर्माओ ने थोड़ा मैं इसको पिला देता हूँ मतलब से आही इंक नरे बाबू का चाहते हो तुम दिल चाहते हो कि जान चाहते हो या दोनों चाहते हो बोलो का एतना प्रसान हो बोलो बोलो जल्दी बोलो इसको आप लोग कर लेंगे ना इसकर साइज हो रहा है चलिए यह इससाइज ही हो रहा है और कुछ नहीं कि इनका मल्टीपल करेंगे तो पहले नंबर नंबर का कर लीजिए यहाँ पर फाइनल में तीन आएगा और यक्स वाई जड़ जो भी है इनको अलग से ले लीजिए इनका भी आपस में मल्टीपल कर दीजिए ठीख है तो इसकी गाते 5 है इसकी भी 5 है यह जुड़ जायगा तो यक्स की घात 10 हो जाएगा यह Y है यह Y है Y की घाते 1-1 है तो इनकी घाते एक एक जुड़ जाएगी तो Y की घात 2 हो जाएगा और इसमें भईया कहीं Z वर्ट तो है नहीं एच अचा यह था नहीं है ना Z इसमें लेकिन इसमें नहीं है तो यह जड़ क्या होगा ऐसे ऐसे इसके साथ में आ जालेंगा इसके बगल में लगेंगा चलो चलो रहें चलो है तो यह तू अभी आधा हुआ पूरा नहीं हुआ पूरा भी कर लीजिए इनका multiple पूरे का इस पूरे में हो गया तो इतना आ गया क्यों आ गया क्योंकि ये one upon three था ये सिर्फ nine था ये निच्चे उपर हुआ तो गड़बड हो गया मतलब कट गया अब ये बीच में plus का fine है तो bluff लगा दिया इनको आलक कहीं निप्टा लेंगे तो अच्छा रहेगा तीन है ना एक वर्टा तीन का गुड़ा तीन में करिए यह तीन से तीन कट जाएगा वन आएगा यानि यह जो यहां पर वरियेबल्स थे वह खतम हो जाएंगे सिर्फ इतना आएगा constant जितना है क्याक separates five इसट에 यहां यकस की घाने गहां यहां पर पांच है यहां की घाच दो है निपने इस लिए यह आपस में जुड़ा हो जायगा समझ में आ ना अभी को समझ में आ रहा है न इसमें मैं और क्या करवाओं मुझे लग रहा है कि इसमें बहुत कुछ हो गया है कि आए मैं घटाने वाला थोड़ा सा डीटीयल में बता देता हूं क्योंकि यह है तो बहुत आसान जो लोग को आता है उनका बड़ा बोरिंग भी लग रहा है लेकिन जिनको नहीं आता ना उनके दिल का दर्द कोई सुनता नहीं है मुसीबत यह है वो अकेले में तड़ापत रहते हैं तड़ापते रहते हैं और क्या कहते ना दोखा खाये हुए चासिक की तरह उनकी सुनता नहीं है उनके दुखदर्द को समझ के इसको बताने वाला हूं आइए देखिए समझिए देखिए जैसे अगर मैं बोलूं सिंपल में कि पांच यक्स से आप दो यक्स को घटाईए इसका अंसर तो आप कहोगे तीन यक्स आएगा सिंपल सा है लेकिन आखिर तीन यक्स आएगा क्यों कैसे आएगा पुड़ा डीटील में समझ लीजिए बाकी बड़े-बड़े कुष्चन में आप बने जाएंगे अगर पांच यक्स है ना अखिर ये पांच यक्स आया कैसे होगा पताएए ये पांच एकस कैसे आया होगा है अगर हमने रोटी लिया है आटे वाली सिंपल वाली कि रोटी कैसे बनी होगी सोची lleva में यह की खायो क्या रोटी डहीं यह रोटी दूठी खाता है को यह विद ने का इससे बनता तरह है अगर बहुत लम्बी परक्रिया marriages सुरू करें किसाइए मुसके फिसाइए पानी मिला जाता है पटके का जाता है और क्या-प्रेलब् बहुत कुछ होता है तो उसी तरह से हम 5 यक्स के बारे में बात किए कि कैसे आया धे की धोड़ी सी डीटियल में समझिनाailed इसको जो बताना चाहते हैं वो देखिए पांच एक्स का मतलब कि यक्स प्लस यक्स प्लस यक्स ईयवाइप टाइम रहा होगा जूड़ा होगा हुर्य है हँ पाही बोल रहा है इसा रहा होगा पांच 貼ार इसका मतलब यह एक्स plus 1 इसको हम थोड़ा पिछले जनम में ले चल रहे हैं इस में से माइनस का दो एक्स घटाना था तो 2x का मतलब एक्स प्लस एक्स दो बार ठीक है क्लियर हो रहा है ना कैसे आता क्यों आता है अब समझिएगा देखो भाइया अब इनका कोश्ठा को ओपन कर देंगी तीन हो गया चार और पांच बार के माइनस का यक्स याद रखना अगर ब्रेकट के पहले माइनस होता है तो ब्रेकट खुलने के बाद अंदर के जो भी टम पॉर सवारी माइनस प्लस गया ऑफ यह माइनस ऑर यह प्लस हो गया खतम वहीं बचाई है तीन लिए औन गया आप डएक लाइन में भी कर सकते हैं लेकिन इक लाइन में नहीं इसलिए क्योंकि मैं को समझाना चाहता था कि वास्तों में जर смож unity नव्यक्षा दसे है अबही को को समझ में आया तो फटाफट क्लास को लाइक करें इतने भी हमारे नए साथ ही आये हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें यह कलास सब्सक्राइब तीन दिन सोमवार मंगलवार और बुधवार को यूटूब पर विल्कुल फ्री लाइब होती है आज बिरहस्पतिव की कंशिका करूं तो मेरी महाबत की तोहीन होगी आज भी ध्यमा नहीं बतारहां चली आगे वड़ते यां यह इतना हो गया इतना हो गया नह कंश मजे वाला की आःओद stand canyon आरा राच मजे वाला दिमाग नहीं आराई समय इस अए नहीं आए मज़ा कला सहत बहें का ऊश्य भी अच्छा आ गया क्या थोड़ा सरम लग लग रही थी इदर मुह करके गया हूँ तो यह हो गया ठीक है अब हम बात करते हैं थोड़ा सा पीछे चलते हैं जो मैंने पढ़ाया था आप लोगों को उसके बारे में बात करेंगे 0.01 into 0.001 into 0.12 इसका अगर सबका मल्टीपल करेंगे तो क्या आएगा अब बताइए जल्दी बताइए कि आएगा कि इतना आएगा देखिए इनका मल्टीपल करेंगे तो कैसे आएगा तुनिए समझिए यहाँ पर 1 है यहाँ पर 1 है यहाँ पर 1-12 है अगर हम 10 हमलों को हटा दें तो हमें कुछ ऐसे ही मिल रहा है अब का मल्टीपल करेंगे तो 1-12 आएगा बार आएगा तो इसका अंसर जो भी आएगा फाइनल में इतना आएगा लेकिन यह कंप्रेट नहीं क्योंकि इसमें दसमलों भी लगा है यहाँ पर दो अंक पर है यहाँ पर तीन अंक पर है यहाँ पर दो अंक पर है तो साथी मेरे यह दो अंक यह तीन अंक और यह दो अंक जुड़ जाएगा तो दो दो चार तीन साथ इतने पर कातंग पर डेसिमल लग जाएगा एक याद रहे हुए यही चीज इसमें में बस तो साथ अंक पर दसंबलो लगेगा दो अंक पहले से दिया है पांच अंक इसमें बना लेंगे उसके लिए हम 5-0 लगा लेंगे यहां दसंबलो लगा के समझ में आना सभी को इसका सबसे पहला सही जवाब दिया था उनका नाम था नेहा बर्मा ना दिया तो सही था लेकिन गलत अनुपा मौर्या का सही है और डॉली राजपूत का पूरा गलत है किसी का सिर्दर्द कर रहा है किसी की कोई और मुसीबत है मतलब सारी प्रॉबलम हमारे खुपड़ी परखना चाहते हो का कि क्या कर अब तो डाक्टर लोग बेरुजगार हो जाएंगे तो डाक्टर के पास जाएए दवाई लीचिये कि दर्द करने वाला कोई काम मत करिए साधान रहिए पुरच्छित रहिए और क्या करें चलिए तो यह हो गया अब इसमें रिवीजन ही करना है क्योंकि पढ़े आप लोग बहुत कुछ हैं अगर हम पिक्टोग्राप के कुश्चन देंगे तो काफी लंबा हो जाएगा कुश्चन चोटे चोटे कुश्चन देते हैं यह बताइए कि साथ सो का जो 35 है वो कितना परसेंट है पताइए फटा-फट बताइए जबाब दीजिए फटा-फट दीजिए तेबन हंड्रेड का 35 कितना परतिसत है सबसे पहले जो जब आप देगा उसे एक इनाम मिलेगा तुरंद मिलेगा सर्प्राइज फटा-फट नगद मिलेगा कोई उधार नहीं जल्दी करिए कोशिस करते रहिए कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती और कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती बस आप एक बार सिर्फ और सिर्फ एक बार कोसिज करिए सबसे पहले कोई बताया कोई नहीं बताया आपी सब सो रहे हैं सपना राठ और बता रही मुझे नहां लग रहा है कि इनका सही है क्यों भाई सही है का बहुत अच्छे बरे गुड़ कि संगीता औरन्कलाफेच मेरे को किसी के पास अब कोई काम नहीं बचा दुनिया में इनों को फालो पर आख एक कंशाय मेरा नहीं पैस परसेंट त्छी क करने का दो कि इसको करने का 2 तरीका पहला एक छोटा फडरीका है छो टे से सवाल के लिए और दूसरा एक इस्टेंडर तरीका है जो सब में लगेगा हर जगा तो मान लीजिए कि हमें नहीं पता यह कितना पर्फेंट है हम मान लेते हैं कि 700 का यक्स पर्फेंट है कितना 35 क्योंकि हमें नहीं पता था कितना है तो हमने यक्स मान लिया तो अब यह सात यक्स परसेंट परफेंट अचय—बराबर बुल नтоящ अचल फटाता हैं to है । लगाना नहीं बूलना ठीक है परफेंटेज का चिन लगाना नहीं भूलना लिख लिजिए फटा फट यह चोटी चोटी जो बाते हैं यह आपको तयार रहनी चाहिए जिससे आप कुछ बेहतर कर सके ठीक है ओके डन चलिए आगे बढ़ते हैं तो यह बताइए जिरो पॉइंट टू फाइप विश्चन ध्यान से देखिए जिरो पॉइंट टू फाइप वो परतिसत में बदलिये चल भाईया रेडी इसको परफेंटेज में बदलिये कैसे होगा रोसनी कुमारी बताइए जब आप द वानू की 345 कहां से आया कौन सी दुनिया से हुआ हुआ है जल्दी करिए कि सबसे पहले रिहान सिद्धिक आया था लेकिन इनका मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि कुछ गड़वड लग रहा है इनका पुरा गड़वड है चलिए ठीक है आईए यह 25 परसेंट आएगा बिल्कुल सही है पहले इसमें से हम 10 अमलों हटाएंगे तब 100 से भाग हो जाएगा अब हमें क्या करना इसको परसेंटेज में बदलना है तो साथी मेरे में ने बताया था कि अगर आपको कभी भी परसेंटेज कचिन लगाना है तो दिए गए नंबर को 100 से मल्टीपल करते हैं 100 से इसको क्या करेंगे गुड़ा कर देंगे ऐसे अब इनको हल कर लीजिए तो 100 से 100 कट जाएगा यह 25 बच जाएगा सीधा फिदाए यह हो गया यह क्या आगया अंसर आगया वहत्मा गांधी जी परड़ाम आगया बहुत अच्छी बहुत अच्छी बात है आजकर लोग बड़े हिंसक हो गए है चलिए ठीक है तो समझ में आगया सभी को तीन बटा आठ को परतिसत के रूप में चेंज कीजिए बुरा नहीं मानना ठीक है तीन बटा आठ को परस्टेज में बदलिये यह बता ये विरामिस्रा हुँ पूर्पनिट को परफेंटेज में कैसे बदलेंगे चलिए हम सिर्फ पूर सिर्फ काम की बात करते हैं भालतू का टाइम नहीं देखिए साथी मेरे मैंने बताया था कि पर्फेंटेज में बदलना है अगर पर्फेंटेज कचिन लगाना है तो हमेशा 100 से मल्टीपल करना है इसको 100 से क्या करेंगे गुड़ा कर देंगे अब इनको काटे पीटेंगे जो कटे पीटे काट दीजिए आप इतने तो समझदार एंटेज में बदलना है यानि पर्तिफद कचिन लगाना है क्या करना है तो 75 पाइव पर्फेंटेज नहीं लिखेंगे क्योंकि यह एक अनुचित भी नहीं प्रॉपर फ्रेक्शन इस तरह से अंसर नहीं लिखा जाता है इसे हमेशा या तो मिक्स फ्रेक्शन में लिखते ह ठीक है तो मिक्स्ट फ्रेक्शन में लिखेंगे तो 37 इंटू 1 अपांटू आएगा 37 इंटू 1 अपांटू पर फिंटेज यह अंसर आए अब यह कैसे मैंने कर दिया इनको बेसिक नहीं आता है वो जरूर देखें जैसे कुछ लोग आडर दे रहे हैं फिर से बताओ फिर से ब बताओ बतलम बता रहा हूं तब इनका गहां चरने गई है आप फिर से बताओ इस पागल हो जाओंगा था पांगल तो पहले से हुआ हूं मुक्त है तो यह सब को समझ में आया ना इसके बाद हम लोग क्या कर रहे थे कुछ जो जो पढ़े हैं उसी के बारे में चर्चा करेंगे यह बताईए एक ही सब्द में बताईएगा एक ही बार में बिना कुछ करें कि अब 20 28 35 105 कोशन देखिए 20 28 35 और 105 का LCM क्या होगा फटाफट जल्दी से जबाब दीजिए पहला आपसने 300 होगा दूसरा आपसने सबीस होगा दीसरा है कि 735 होगा और जोथा आपसन है जीरो होगा पताओ कितना आएगा इन सभी नंबर्स के अगर हम LCM निकालें लीस्ट कामन मल्टीपल तो क्या आएगा कि जल्दी करिए फटा फट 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 बताईए कोशिस करते रहे देखिए बिलकुल कोशिस करना कभी बंद नहीं करते हैं जिन्दगी में कभी कोई इंसान पूर्ड नहीं होता है वो मरते दम तक सीखता है कहते हैं कि कि जितनी अकल बदाम खाने पहने आती ने पूंद नीय में कल इंसन जब जीनदगी में फेल होता थोकर खाता आए इसलिए थोकर कभ खाओगे अ कोchny करो crunch हर में कोशिज करो हर जगह कोशिज करो कि अधिन कोशिज करने का मतलब यह नहीं कि तुम गलत काम करो अच्छे काम की कोशिज करो तो इसका आंसर कोई बताया अब्सक्राइब से पहले इसका अंसर अगर किसी ने बताया तो नाम है नेहा बर्मा अगर दो सिर्फ के बाद हीरा मिस्रा बता है लेकिन इनका तो हाथ मान में ऊड़ रहा है इनका अंसर गलत है इनका सही है ठीक है नहीं है जी बिल्कुल चाहिए आपका अंसर है इसका आएगा 420 चारसो बीस आएगा अच्छा एक आप लोगों से सजेशन चाहिए था पूछना चाहते हैं आप ध्यान से सुनिये का दिल थाम के हमारे दोस्त जी है कृष्णा कुमार जी उनकी बड़ी बुरी कहानी है मतलब ऐसा है कि उनका दौर जो इस समय चलता बड़ा चलता है एक लिए बड़े लंबे प्रेम कहानी में पड़े थे और उनके साथ कुछ गड़बड हो गया है इस्टोरी मुझे बहुत कुछ सिखाई मैंने सुना तो क्या आप लोग चाहते हैं उनकी दर्दबरी कहानी आपको मिलेगा और पर आ कि पंदे को और अभी भार को सिर्फ पढ़ाई नहीं होगी सिर्फ वहीं होगा तो कितने लोग सुनना चाहते हैं जो जो सुनना चाहते हैं और जो नहीं सुनना चाहते हैं वो नो कितने लोग यहां पर किस किस काटेगरीगे आपनी थॉट बताई इसमेल मुझे जहाँ तक लग रही सब सुनना चाहते हैं शुटी के नहुना से बहुत कुछ सीख मिलता है कि दो दिन लाइट नहीं आती ना तीफरे दिन आती है तभी लाइट का मज़ा आता है तो ऐसे जिन्दगी में अगर निरंतर सुक्षुद्धाइं मिल रही है सब कुछ अच्छा हो रहा है उसका थोड़ा महत तो कम समझ में आता है लेकिन अगर कुछ गड़बड हो गया चानक और फिर अच्छा होता है न तब बड़ी मज़ा आती है होता है न तो यह सारी चीज़ें आप समझ गए इसमें हम रिवीजन करवा रहे हैं क्योंकि हम सब पढ़ा चुके हैं कल एक नया चैप्टर पढ़ाएंगे कल एक नया चैप्टर पढ़ाएंगे हम तो आप लोग यह बताईए जो फ्रेक्शन का लसी में बताया था क्या आप जानते हैं कि भूल गए कुछ यह रिवीजन है अभी हां तीन बटा पांच वास साथ बटा नौ का HCM बताईए जल्दी बताईए क्या आएगा फटा-फट दिवीजन हो रहा है हम पताईए फटा-फट पताईए यह कुश्चन है क्या अटालीस संख्या 25 का अपवर्त है अगर आप किसी लाइन में जा रहे हैं किसी लाइन में जा रहे हैं कुछ भी लेने आज कल तो एही मिल रहा है एधर आप कुछ लोग गाली देंगे उपर आप कहीं भी किसी लाइन में जा रहे हैं और उसमें आगे वाला घड़े में गिर गया उसको तो दर्दूबा तकलीफ हूए और गिर गया गया । लेकिन आपको सीखने को मिला ना कि वो गिरा इस पर गया तो आप उस रज्टे पर है तो यह जा भतवा से अगर किसी की केहानी सुनेंगे थो गिरा वह तो गया लेकिन आप दो समल जाएंगे ना है थी चीज ए है या नहीं है तो देखिए अपवर्थ क्या होता इसके बारे में बहुत डीटील में बता चुका हूं इसका आंसर है नो क्योंकि 25 से 48 इसका आपवर्थ को सायद मल्टी पल बोलते हैं इसको मने बताया है क्योंकि हिंदी बहुत से साथ ही है जो हिंदी भासी राज्य से नहीं है उनको नहीं समझ में आता है क्लास में तो अल इंडिया के बच्चे जुड़ते हैं चलिए एक बात बताईए एक्टर पर चलते हैं वो बताईए और तक अपवर तक बताईए कुश्चन है यह चोटा फाह एकदम क्योंकि हम सिर्फ आपको कांसेप्ट सिखाते हैं बाकी कहानी आप खुद कर लोगे निव मजबूत होनी चाहिए इसे फंदरा के सभी अपवर तक बताईए बाटबटव बताईए जल्दी अपवर तक हरा dif हुआ है इनके सभी फैक्टर बताईए यह परकार से इसे हिंदी में एक और बहासा में विभाजक बोलते हैं चाल्दी करिये फटा फटिन निया जी बिल्कुल आप गलत दिसा में जा रहे हैं अपकी बार तो कि सब्सक्राइब कर रहे हैं आप मतलब आप नहीं समझ पाए मुझे लगता है एक तीन पांच पंद्रा पता नहीं कामा उम्हा लगा के लिखिए तो समझ में आए हावा में मत लिखिए एक तीन पंद्रा अच्छा यह आ रहा सिल्पा केसरवानी जी का ठीक है लगबग सही है काफी हद तक देखी आपवर्तक यानि विभाजक इसका मतलब यह है कि एक ऐसी संख्या जो इस दी गई संख्या को पूरी तरह से विभाजित करेगी कंपुलीटली डिवाइड करेगी वह अपवर्तक है तो जो लोग पंद्रा का पवर्तक पैतालिस बता रहे हैं महानुभाव क्या पैतालिस का भाग पंद्रा में जाएगा मतलब साइफ जाएगा इमांदारी से जबर जस्ति ले जाओगे नहीं जाएगा ना तो वह है नही कि इनके अगर हम अपवर्तक की बात करें फैक्टर की तो वन होगा री होगा थाइप होगा अगर और थोड़ा सा प्यार से बात करें तो यह भी हो जाएंगे मतलब चार है अगर अगर आप सारी कलासे देखोगे ना आपको सारे अभ्यास हो जाएंगे कि एक चोटा सा सवाल बताईए 17 डेसी मीटर में कितना फेंटी मीटर बोलिए पुश्चन है 17 डेसी मीटर इसमें कितना सेंटी मीटर है बोलिए यह सब भी इसमें मैं पढ़ाया हूँ जो मैं पढ़ाया हूँ वही मैं पूछ रहा हूँ पंडे जी मुझे लगता है कि आप पढ़ने नहीं आते हैं आपकी इच्छाएं कुछ और कह रही हैं लेकिन आप कहीं गलत जगह आ रहे हैं नाम लिखावट बनावट बातचीत यह मुझे लग रहा है इससे कि आप पढ़ने नहीं आते हैं तो यहां पर पढ़ने जो आते हैं उनका स्वागत है बस पताएए डेसी मीटर को सेंटी मीटर में बदलना है कि इसका सबसे पहला जो जबाब है वह अगर किसी ने दिया है तो वह माहिरा पंडित ने दिया है ठीक है माहिरा सुजानती देवी सी एल परजापती देखिए साथियों सेंटी मीटर से एसी मीटर में नहीं एसी मीटर से सेंटी मीटर में बदलना है का फार्मूला कहानी एक मैंने बताया था मिली सेंटी डे सी मीटर इसके नीचे क्या होताा देखा एक्टोगिलो यह होता है न हमें क्या करना है हमें मेरे साथी डेसी मीटर को सेंटी मीटर में बदलना है तो डेसी मीटर कहा गया एवाई निकल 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 यह है डेसी मीटर डेसी मीटर को सेंटी मीटर में बदलना है यानि हमें ऊपर जाना है निच्चे से ऊपर जा पर हम कर सकते हैं कि एक डेशी मीटर में कर लेना और क्या बताओं बाकिंवाइव पढ़ा हूं लेपने पसुरी में कि एक मीट Do пом framing 8671 में कि दस पूराइब कि गित्ना होता दस होता है मिली सेंटी प्रेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटें दिमाग भी थोड़ा कम काम कर रहा है आज कल थोड़ा थाइंग कर रहा है एक मिनट रुख जाओ यह सही लिखा है न कि तो रूख किये कि देशी से सेंटीमीटर हाँ ठीक है ठीक है यह सही है कुछ भी गड़बन नहीं तो 17 डेशी मीटर में भाई मेरे 17 गुड़े दस बराबर 170 सेंटीमीटर आएगा कि इतना आएगा 170 सेंटीमीटर है जिमाग थोड़ा हैं कर रहा है इस वज़ा से थोड़ा रिश्टरब हो जाता है कभी-कभी तो समझ गए ना यह बात है हो गई खतम है तो चलिए ठीक है बात करते हैं कि टॉपिक पर एक होता है तल एक होता थल खंड तल और खंड ध्यां देना अंतर होता है साथियोगसे पहले हम icon के नहीं बलकि humor करें तब आपको बयतर समझ में आएगा जैसे अगर हम बात करें यह वाइट बोर्ड जो आप देख रहे हो तो यह क्या एक तलखंड है तलखंड है क्योंकि इसके निश्चित छोर है यानि स्टार्टिंग और इंडिंग पॉइंट आपको दिख रहे हैं एक जामपल के लिए अगर मैं आपको एक कॉपी या किताब दिखाऊं कोई चीज रुकना थोड़ा सा तो उसमें देखिए एक निश्चित जगह पर वह खत इसमें अगर आप देखिए तो एक निश्चित जगह पर यह खतम है जैनि इसकी एक लंबाई है इसकी लंबाई है चोड़ाई है निश्चित जोबी इतना दूर में आपको दिख रहे है न और दो जोड़ाई है एरिया सब कुछ है यह क्या है तलखंड है यह वाइट बोर्ड हो गया जिसपे हम लोग लिखते हैं यह भी प्रकार से तलखंड है आपके घर में दिवाल है दिवाल हावा में तो रुखें नहीं है आप लोग जमीन पर ठीके हो दर होगा कमरा होगा है आपना होगा चाय मम्मी पापा कोगा किसी कभी होगा है लेकिन तल क्या है एक तल कह सकते हैं क्योंकि उसका एक अंत और स्टार्टिंग दोनों दिख़ए लेकिन तल क्या है भाई टॉपिक दिखाईए एक मिनट स्क्रीन पर देखिए ध्यान दिजिए हम बात कर रहें दो टॉपिक के बारे में जो उपर लिखा है आपका ए तल और बी तलखंड पहले समझ लीजिए फि कई तब प New ciudad Amala लेकिन समझना भी ताल जो जो है एक परकार से आप जैसे घरातल सुने कि अरा रदम अब क्यारति को जानता है जो वी महानात है इसमें जो देखा हो को धरती भाईए अपलाने जगा सूरू हुई है भलाने मेड़़ज अच्छतम ही है नहीं न आप कह सकते हैं तल का एक्जामपल में धर्ति आप समझ सकते हैं याँ एक ऐसा तल जिसका मतलब तल क्या बोलेंगे इसे एक ऐसा अ एक ऐसा आकार इसको अगर लिखवाया ज्यादा बहतर रहेगा आपके वह समझ यह बातों को एक्जामपल से इनको अपनी भासा के रूप में आप लिख सकते हैं अपनी भासा के रूप में लिख सकते हैं तो आपको मिलाके मतलब समझ गया अभी में लिखवाऊंगो तो आपको समझ में आएगा जैसे कोई भी निश्चित जिसकी स्टार्टिंग और इंडिंग पॉइंट है जैसे दीवाल हो गया वाइड बोर्ड हो गया आपका टेबल हो गया में जो गयरा हो गया जो यह सारी चीजें क्या है एक तल खंड का एक जामपल है क्या है बाटम ब्लॉक है लेकिन तल में जै झाल कि तुन पारें आप लोग भाई चलें प्यों थे हैं से राज बहुत टाइम लेते हैं आप से कि आपvers ले आप में कलास बाद में ठीक है कि हमें कि बहुत कम लोग समझ पाते हैं कि हमारा उद्दे से यह नहीं यहां से बिदा करिए जबर्जस्ती नहीं है बांध के नहीं रखा जाता बाबू ठीक है आप जा सकते हो बड़े प्यार से आप जाओं जिनको पढ़ना है सीखना है सिर्फ वहीं रहेंगे ह आथ की बारे मैंने बताया तॉपिक है पहला टल टल्कंड बिंदु और पतिशेदर मेंदु रेखा तो तो सबसे पहले बनेट मैंने बताया जैसे कि आप को जैसे दीवार हो गया सारे मतलब एक प्रकार से जिनकी क्या होती है दि म माय होती है ठीक है कमरे की दिवाल को तल कहा जा सकता है कमरे की दिवाल को तल तल खंड कहा जा सकता है क्योंकि उसकी सीमाएं होती है यह आपका हो गया तल खंड ठीक है अगला जो तल वाला है तल पना करें तल वाला देख लिजिए तल पना करें कि यदि दिवाल वाइड बोर्ड या मे रहेक्ट इनके की सीमा नवा नो से ताल कहा जा अब पहँ सकता है यानि भूटम कहा जा सकता विants यह कहीं पूच秩ा नहीं जाएगास तरह से इस तरह से काई पूछाने जाएगा लिखने के लिए सिर्फ आपको समझना विभाइगा अगला पॉइंट है बिंदू क्या है विगन विया सब बैठते के इसलीए नहीं समझ में लेना रहें बिंदो मतल्क्राइब इसमें खाटियों कि उधारंड में इसमें उधाररं मैं भी में जूंतली का बार नहीं बताऊंगा चलो विंदू क्या होता भाई पॉइंट क्या होता है इसकी कई परिभासाइं हो सकते हैं कि इसकी कई परिभासाइं हो सकते हैं बिंदू की पॉइंट की सुन लीजिए बिग्यान में एक एक आकरती जिसकी कोई शाया नहों वह बिंदू कालाती बिग्यान में आप कहोगे गड़ित पढ़ा रहे तो बििग्यान की से बात कहें कर रहा हूं तो पता ही अगर दूप में ऐसे हाथ करेंगे इधर से सूरजी निकले हुए है तो परचाई बनती है ना चाया बनती ना लेकिन एक पॉइंट एक बिंदू जो है उसकी कोई चाया नहीं बनती है इसकी एक परिभासा ऐसे भी कही जा सकती है यदि एक ऐसी आकरती जिसकी कोई बीमा ना हो यह लंबाई चोड़ाई उचाई ना हो वह बिंदू कहलाती है ठीक है एक ऐसी आकरती जिसकी ना तो लंबाई हो ना चोड़ाई हो और ना ही उचाई हो वह बिंदू कहलाती है उदाहरन यह बिंदू यही है फिकर ही है कुछ लोग को तो दिखाईये ना पढ़ रहा होगा यह यह मैंने रखना यह बिंदु है पॉइंट है कि समझ रहे हो ना आप लोग वही हैदर अली समझ में आ रहा है पंकज गौतम तो फिर से सुन लीजिए बिंदु क्या है एक ऐसी आकृति जिसकी कोई बीमा नहीं होती है बीमा मतलब ज तो आप लोग क्या इनको लिखना भी चाहेंगे सिर्फ समझ लीजिए बस बाकी मुझे नहीं लगता कहीं यह पूछा जाएगा लेकिन समझना जरूरी है क्योंकि इसको समझे नहीं रहेंगे तो आगे कोईश्चन नहीं हो पाएगा अगला क्या है परतिछेदन बिंदु क अगला है परतिछेदन बिंदु क्या है परतिछेदन बिंदु कोड़ा सा रुकना मैं दिखाता हूं यह भी परतिछेदन बिंदु इसमें एक टॉपिक और भी है इसके बाद में इसे इंगलिस में intersection point कहा जाता है वो बिंदु जिससे होकर दो या दो से अधिक रेखाए जाती है वो परतिछेदन बिंदु कहा लाता है ठीक है परतिछेदन बिंदु यहाँ पर मैं लिख देता हूं आप जरा ध्यान देना परतिछेदन बिंदु एक ऐसा बिंदु जिससे होकर के दो या दो से अधिक रेखाए जाती हैं वो क्या कहलाता है परतिछेदन बिंदु कहलाता है इसका एक्जांपल आप देख लिजी यहाँ पर जैसे अगर मैंने एक लाइन ऐसे खीचा एक ऐसे खीचा ऐसे ऐसे यह जो पॉइंट है इसका नाम अगर ओ दिया जाए यहाँ पर ओ क्या है परतिछेदन बिंदु हैं इंटरसेक्शन पॉइंट है कि अगर नहीं पढ़ पाएंगे और इक्जांपल अगर नहीं समझे रहेंगे परिक्ष्छा में इन में से कुछ न कुछ जरूर आएगा अगर पूछ लिया कि बिंदु की परिभासा लिखिए तो मुझ बना दो गया इसे कोका कोला जीए क्या भूंकी डिमांग्जा होता है लेकिन गलत दिसा में खूपरियोग करते हैं सहीं शी दिजा में लगाते हैं कभी ऐसे एकाए दो लोग हमारे विसंपर्क में फिए अगला है ढूंकला है ए स खंडरह थे क्या होतीं आप जानते हो कितने लोग जानते हैं रेखा आथ उटाओ जल्दी फटा फट दुभम कुमार मानो सेवा संधान बहुत दूर से दिख रहा है पिल्कुल दिब्या जी आपने सही कहा पैंसिल से या पैंसे दबाने पर जो चिननंकित हो जाता है उसे भी बिंदु कहा जाता है तो रेखा क्या होती है देखिए दो बिंदुओं को जैसे मैंने यहां पर एक बिंदु रखा अब भाई कहां पर लिखूं जादी ख़रा ठीक है एक बिंदू यह है एक बिंदू यह है धो को यह मिलाने पर बनने वाली आकरती रेखा कालाती है अर्थात एक रेखा और या सरल रेखा बिंदुओं का समुच्च्य होता है समझ में आया ना तो यह आप रेखा तक समझ गए रेखा खंड के बारे में हम बात करेंगे लाइन सेग्मेंट नीचे लिख लीजे रेखा में इसे प्राया L M L, M, N यह फार लाइन यह फार मंकी यह फार न्यू ठीक है इसे परदर्सित किया जाता है यह फार फार जो मैंने बताया न यह फार यह फार यह फार यह फार यह फार यह समझने के लिए बताया इसको लिखना नहीं है आज की कलास समझने के लिए ज़्यादा है लिखने के लिए कम है यहां पर समझने वाली बाते होंगी यहां पर लिखना नहीं आज जादा जो कमेंट की पीछे पढ़े हैं मैं कमेंट नहीं पढ़ने वाला हूं तो देख सब का रहा हूं लेकिन जो सिर्फ पढ़ने वाले हैं उन्हीं के लिए अच्छा है इसमें रेखा खंड क्या होता भया रेखा खंड जैसे मैंने अभी कहा तल खंड तल और खंड मनलब तल खंड वैसे रेखा और खंड रेखा खंड खंड कर दिये खंड मतलब एक प्रकार से भाग हो गया पार्ट हो गया समझ रहे हो ना आ रहा समझ में लर्ण बित क्रिस्णा काय को बें डंडा किया इन मतलब को दिमाग कदही बनाग रखा है बलक करो इसको फटा-फट पढ़ना लिखना है नहीं यह पिल्ले पिल्ले बरके आकर कलास में गंदगी मचा देते इनको पढ़ना नहीं है कि यह हो गया ठीक है तो रेखा खंड क्या होता है देखिए अगर कोई रेखा खींचा है समझ यह यहां पर कोई रेखा अगर ऐसे खींचा है माल लेते हैं कि इसका नाम हमने ल और यम लिखा जो भी है ओन टुवल अगर इसके भाग को काड़ दिया जाए रेखा एल और यम के एक पार्ट को काट के निकाल लिया जाए ठीक है जैसे माल लेते हैं कि हम इसको यहां से काड़ दिये यहां से और इनके भागों के नाम एबी लिख दिये तो इसमें जो एबी है वो क्या है रेखा खंड है लाइन सेग्मेंट है समझ में आया ना सभी को लाइन सेग्मेंट समझ में आया लेकिन एबी उसमें से काटा हुआ यक भाग है यह क्या हैलाइन सेग्मेंट है रेखा है रेखा का एक प्रकार से या होता रेखा- chand कंट है कोक थीआ है थीआ कि में तो ठीक है इतना ही था इस जो टॉपिक में था बाकी आगे की बातें यह आगे क्या क्या ऐस में के मिन ऑट कर ना ग्रैंर नहीं हम इस राजी कुछ समझ में आ रहे हैं पंकज गौतम योगेन सिंग आ रहे हैं ना चलिए अगला तस्वीर दिखाईए भाई कि यह हिंदी इंगलिस दोनों में है जो कहानी है ध्यान से देखिए प्यार से देखिए मगर प्यार से मतलब बोर्ड देखिए अगला है लाइन यानि अभी आपने लाइन के बारे में पढ़ा अब पढ़ेंगे टाइप आफ लाइन कितने परकार की होती है या आपने कभी सुना है यानि रेखाएं जो होती है वो कितने परकार की होती है बहुत परकार की रेखाएं होती है पहला एक कर्ब्ड लाइन ठीक है या फिर आप उपर हेटिंग डाल सकते हैं रेखाओं के परकार समझने के लिए यह कलास है आज जो समझने वाले हैं उनके लिए है जिनको भगवान पहले से ही बादाहक बाप बनाक बेढ़ें उनकी बात ही अलग है रेखाओं के परकार यहाँ पर हम मुक्यता छे परकार की रेखाओं के बारे में बात करेंगे इस टाइप आफ लाइन पहला एक करब्ड लाइन ठीक है करब्ड लाइन मतलब वक्र रेखा ठीक है पहला क्या है वक्र रेखा आपने सुना है कभी कहते हैं करब बनाईए जो लोग इंटर्मीडियेट में अगर मैथमेटिक्स पढ़े थे तो भाग के से परवी में तो उन समाकुलन अगर उन्हें पढ़ा या फिर उन्हें अगर फिजिक्स पढ़ा वगा तो देखा फिर अ को रेखा का मतलब यह आइसे जो टेनी मेडिया से जाती हुए जाता और यहां रेकाये हैं कि बारत नक्सा बनाएरे हो ना-इबारत तो बहुत बड़ा है कि यह कर्व रेखा का मतलब ऐसे जो टेर्णी मेडी रेखाए होती हुद है कि समझ रहे हो ना इसका डेफिनीशन में बता देता हूं मतलब समझाने को मैं समझा सकता हूं लेकिन परिभासा आप अपने कार्डिंग लिख सकते हैं जो बिंद्वों को वक्र रूप में मिलाने पर जो रेखाएं बनती हैं उन्हें वक्र रेखा या कर्व रेखा कहते हैं यह तो मैं दो तीन एक्जामपल बताया इन्हें थोड़ा प्यार से भी खीचा जा सकता है ऐसे इन्हें भी कर्व रेखा कहेंगे हाँ वक्र रेखा हैं दो तरह की होती हैं एक closed curve होता है एक open curve होता है closed curve का मतलब वो कि रेखा जहां से शुरू हुई है वहीं पर आकर खतम होगा जिसे closed curve की बात करें तो ऐसे ये ये closed curve है ये को बंद है इसमें कोई घुस नहीं सकता गल बगल से और open curve की बात करें तो ऐसे ये शुरू कहीं और से हुआ खतम कहीं और हुआ है लेकिन लोजट कर प्रव करें तो जहां उसका स्टार्टिंग और इंडिंग पॉइंट दोनों एक ही होता है क्रिशना सिंग जी आपके जैसे जिनके भी सवाल है आप पीबी आरे स्टड़ी एप डाउनलोड करिए और उसमें जा करके आप कोर्स को बिल्कुल अच्छी तरीके से जुआइन करके और पढ़ना शुरू कर दीजिए इमांदारी से पढ़िए भाई देखिए महनत अगर आप करेंगे तो मैथमेटिक्स में हम पूरे पूरांक लाने की गारेंटी लेते हैं डिलेट में 25 में 25 लेकिन महनत करनी पढ़ेगा पढ़ना पढ़ेगा कुईश्चन लगाने पढ़ेंगे चैटिंग गप सब और इध अवाजानी बंद हो गई क्या सबको आरी रोसनी कुमारी कान में तोड़ा तेल ओल डाल दीजिए हो सकता मिट्टी उट्टी गुश गई हो बंद हो गया हो ना सुनाई पढ़ रहा हो भुपक्र रेखाएं अपने सीख लिये समझ लिया क्या होती है अगला है पैरलल रेखाएं इनमबर आप इप Kreln पर देखिए पैरलल रेखाएं anda धनी अधरर रेखाएं क्या होती कि फिह कि इसका एक्जाम्पल सबसे अच्छा रेल की पटरी है रेल की पटरी एक दूसरे का साथ कभी नहीं छोड़ती जहां से शुरू होती वहां तक जाती साथ साथ ऐसा नहीं कि वह इधर को जा रही उधर को बाग गई एक दूसरे से वराबर दूरी पर हमेशा रहती है समझ रहे ना आप समांतर रेखाओं का उधारण आप रेल की पटरी देख सकते हैं आपके घर में अगर थोड़ा आप गरीब टाइप के हैं हम लोग जैसे तो सीड़ी छट पे चड़ने के लिए लगाई जाती है देखें एक नहीं अरे दोनों तरब बाफ लगा होता बीच में डंडे डंडे ऐसे लगे होते हैं तो वह डंडे भी आपस में समांतर होते हैं समझ रहे ना निक्की सर्मा नेहा रावत नेहा मिस्रा नेहा गोतम तुबं रिसी तो समांतर रेखा भी आप समझ गए यानि यहां हम कह सकते हैं कि अगर इनके नाम हम A B दे दें और इनका नाम हम C D लिख दें तो A B और C D दोनों रेखाएं क्या हैं समांतर हैं क्या हैं यह यह पैरलल है दिखाएं अगला C नंबर है परपेंडिकूलर लाइन्स यानि लंब रेखाएं यह कौन सी मुसीबत का नाम है लंब रेखाएं क्या है इसी कज़ाइश्ट उल्टा एक दूसरे कूपर पटक यानि ऐसी सरल रेखाएं जो परसपर समकोंड पर परतिछेदित करती हैं अथात परतिछेदन बिंदू उनका मद्य समकोंड होता है यानि अगर हम बात करें यह जैसे एक रेखाएं यह हो गई अगठी इदर से गई दोनों आपस में टकरा आ गई कटाग दें इस पर क्या बनेगा इस पर 90 का कोंड बनेगा इधर 90 का इधर भी बनेगा अगर हम इसका नाम यह भी दे दें और इसका नाम सीडी तो यह कुछ ऐसे बनेंगी कि समझ रहें ने आप लोग ऐसी रेखाएं इसको भी आप लिख सकते हैं ऐसी सरल रेखाएं जो परसपर तम कोंड पर परतिछेदित करती हैं अर्थाथ अर्थाथ परतिछेदन बिंदू पर उनके मध्य कोंड होते हैं वो लंब रेखाएं परपेंटिकुलर लाइन स्काला देखाएं अब को समझ में आ रहा है थोड़ा बहुत दिमाग में घुसरा है कि नहीं बुझा रहा है कि नहीं भई लिखते जाएए फटाफट लिखते जाएए कि कमेडी मौज वाले भी आये हैं कि नहीं समझ गया होंगे मैं इनको बोला नहीं है नहीं आएंगे क्यूं चलिए पढ़ने लिखने से कोई मतलब भी नहीं है अगला है डी नंबर है मतलब कुछ चीज कभी-कभी आभी इस्वस्निय भी हो जाता है कि नंबर हैं इंटरसेक्टिंग लाइन्स यानी इंटरसेक्टिंग लाइन्स मतलब ये गलत लीग गया ना। अब हो परतिछेक्षेक्टि रेखाएं यह जो नीचे लिखा है इनमबर हो कि इसकी हिंदी गलत है संग्रामी नहीं वह संग्हा Zenम आप देखें इंटर सेक्टिंग लाइन पर्ति छेदी यह उन इसमें से कितने लोग है जो पर्ति छेदी रेखाएं लिए प्रिक्तारा कि से इनसान कि उते हो वेशें रेखाएं कई तरह की होते हैं जानते हैं आप लोग को चलिए कोशिस करिए एक सम्तल में दो बिभिन रेखाएं जो एक दूसरे को क्या करती है ऐसे एक ठीधर को जा रहे हैं एक दूसरे को आपस में काट लहीं है इनको English में मैंतमेटिक में काटना नहीं बोलते हैं काटना एक रलेंगर्वेज काटनी हुआ हूँ इंतर सेक्टिंग दो मतलब इंंटर सेक्शन पॉइंट इंटर्सेक्शन पॉइंट इसे बोलते हैं क्या बोलते हैं इंटर्सेक्शन नहीं बोलते हैं इंटर्सेक्शन नहीं बोलते हैं इंटर्सेक्टिंग लाइन बोलते हैं हिंदी थोड़ा सही है इंगली थोड़ा गड़ यह क्या है इंटर्सेक्टिंग लाइन है और यह इंटर क spoken although लिख लीजे आ लीज़ आप लोग इनको बना लीजिए फटाफट चलिए जल्दी बनाएं रोन जल्दी जल्दी से बना लीजिए इनको समझ सकते हैं आप इनको याद नहीं कर सकते हैं लिख नहीं सकते हैंAre वहiqué है अगला है संगामी रेखाएंग निंग लाइन ये भाई संगामी रेखा हैं कौन से जानवर का नाम है समझना कि इसकी हिंदी थोड़ा सा गलत लिखी गई है जो इस स्क्रीन पर आपको दिख रहा है वो संग्रामी नहीं है संगामी है ऐसे है संगामी भाई हिंदी तो थोड़ा लिखना सही सीख लो नकल वड़े अच्छी नहीं है कि रुक जाओ तंगामी रेखाएं ये कौन सी रेखाएं है इसमें से कितने लोग जानते हैं तुबास वनोज रोसनी सिवानी ठाकुर हां बताइए संगामी रेखाएं कंकरिंग लाइनज आप लोग जानते हैं बोलीए यह जैसे अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में कुछ और बताया था परतिछेदन बिंदू बताया था ना बिल्कुल वैसे होती है कंगामी रेखाएं का मतलब बस बिल्कुल वैसे होता है यानि एक ही तल पर इस्थितुवे सभी रेखाएं जो एक ही बिंदू पर पतिछेदन करें समझे हो ना एक ही तल में इस्थितुवे सभी रेखाएं जो एक ही बिंदू पर पतिछेदन करें जैसे अगर यह रेखा है ऐसे यह रेखा है और यह है यह गलत है यह देखो थोड़ा सा पगल से निकल गई ने यह ज्यादा चलाक बन रही है इस पे से ही ओके जाना चाहिए अगर आप यहां पर ध्यान दीजिए यह थोड़ा मैं खिसका के इधर कर देता हूं तो यह सभी एक ही जगा इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो जितनी रेखाएं हैं यह आम कुछ भी आप लिख सकते हो मानलो इंके यक्स वही नाम रख दिया इनके जड़वन और तो नाम रख दिया इनके पीक्यू नाम रख दिया इस सभी रेखाएं क्या हैं संगामी रेखाएं आप उन पर दिन में मैसेच करिए या कॉल करिए नमबर करके रख लीजिए कि आपकी जो भी इंक्वाइरी है सब बताया जाएगा आफ ही चाहते हैं यहाँ पर नहीं हो सकता सारी जानकारी क्योंकि डीटियल में बताएंगे टाइम लंबा जाएगा पर लिखिये मिटाता हूं चलो हो गया यह समझ गये अगला तिरियक रेखाएं डाइगोनल लाइन आप लोगों ने सुना होगा अप नंबर पॉइंट देखिये ध्यान दीजिए अप नंबर पॉइंट कंक्रिंग के बाद में आप देखिए डाइगोनल लाइन अच्छा यह बताएए सबको स्क्रीन तो क्लियर दिख रही ना एकदम सबी जल्दी से बोलेंगे यास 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 जिनका इंटरनेट थोड़ा धीमा होगा उन्हें थोड़ी सी दिक्कत हो रही होगी इंटरनेट जिनका धीमा होगा अगर आपका इंटरनेट धीमा है तो क्वाल्टी को एटोमेटिक नहीं उसको मैनुली कर लीजिए चार सो बीस पर या तीन सो साथ पर प्रीती भीजा खान जिवान जिब्या प्रिया अखिलेस ठीक है कुछ लोग तेहां फाल तो टाइम बरबात कर रहें बिना मतलब के पढ़ लीजिए जाके अपना भी पढ़ लीजिए पित तो यह तरियक रहेखा भी बचा है मे vintage जो यह दोया दोसे अधिक रहाओं को काटे वो तरीयक रहा रहा है ऌज वो रहा जो दोया दोसे अधिक रहाओं को काटे वो त्रियक रेखा का लाती है मतलब एक ऐसी होती है जैसे दो लोग खुसी-खुसी है आपस में तो उनको उनकी खुसी बरदाफ नहीं होती है दोनों की जाके बीच में खलर डाल देते हैं कुछ वैसे होते हैं जैसे अगर यह दो रेखाएं है ना इन पर एक रेखा ऐसे खीची जाए तो यह डाइगोनल लाइन का लाती है कि समझ मैं ना सरवन गोस्वामी जी बिल्कुल बहुत लगी है आपका नाम बहुत अच्छा है सरवन जो नाम है कि मैंने कल भी वत आया था ना आपको समझ गये ना आप तिरियक रेखाएं वह रेखा जो दो या दो से अधिक रेखाओं को काड़ती है वह क्या कालाती है इसमें अगर हम बात करें अगर इनके नाम पी और क्यू रख दें तो पी क्या है डाइगोनल लाइन है कि क्या है यह प्रित्त्री अगरेखा है किसमझ रहे ना आप लोग के आप लोगोंसे सिकवा सिकायत है तो पहले लेकिन आप लोग चटनी बनाने पर तुले हो यह कि आप लोग कलास तेर नहीं करते हैं च्छात्रों की संख्या को कि उपर कभी नहीं जाती यह बहुत है से घर करने में सर्माते हैं मैंने कई बार बताया कि आप लोग अपने वाट्सप अपके गुरूप में चाहिए वो का लेज का गुरूप हैं है कोड़े दीजिये कोई देखे या ना देखे लेकिन भेज दीजिए जवरजस्ती दीजिए यहां मुझा रहे ना लेकिन आप लोग करते ही नहीं है वह भी कलास में है अच्छी बात है पर एक दिस्ट मैं कहता हूं ना कि उनको भी कलास में लेके आया करो वागी तो आज कल लोग सिर्फ काम काम के होते हैं मतलब निकला कि खिसके अच्छा कर दिया आप लोग अभी भटापट सेयर करके आईए नहीं तो आगे कहानी नहीं होगी बंद जल्दी सेयर करके आईए अभी कोई सोया नहीं मुझे पता है मुझे पता इसमें जो जो कलास में जुड़ा है ना इसा वस्था वाले रात के तीने बज़े सोते हैं उसके पहले नहीं सोते है जल्दी से फटा-फट अभी सेयर करके आईए अब बीच में बोलना पढ़ रहा है मुझे नहीं तो मैं बंद कर रहा हूं क्यों कि अगर सो इस् इसमें हम टॉपिक की बात करेंगे वसे आज तो नहीं करेंगे क्योंकि आप लोगों ने उमीदे सारी तोड़ दिया है कुछ दिन से उमीदे तूट रही है अर दिन तो आप लोग सेयर करते नहीं को मैंने कई बार कोशिश किया लेकिन नहीं करते तो क्या करें अगर अगले दिन आप लोग कलास को सेयर किये रहेंगे और बच्चों की संख्या जूड़ेगी कल न तो कल हम कोण यानी एंगल एंगल के बारे में एक-एक पॉइंट बताएंगे समझ रहे ना देखो कितना खतननाग चीज लिखा है प्रितिया दौड सेयर करके आओ वाह बहुत चीजाद आ गया इससे तो भई आप लोग इसे सेयर जरूर करिएगा कल सब पढ़ाएंगे इसके आगे ठीक है आज की कलास छोटी ही चलेगी क्योंकि आप लोग की इच्छा नहीं जड़ा पढ़ने की हां तो कुछ कोईश्टन पूछ लेते हैं हमें अच्छा लग रहा है अकेले तनाई में बात चीत करना चलो सुनो तो एक कोईश्टन बताओ छोटा सा की बताओ अभी ध्यान से कि अगर मैंने लिखा एक सो असीन का कौण तो यह क्या अधिक कौण है कि इस अधिक कौण है घॉँदाय यह यह अधिक कौण हैको है आत्याया जऄ है कि आतागीक आत्या है शापने पहले शोटन भी शोile बताएं हैं भाई कंबचा आ क्रणा नाहीं के आपका नाम लखी यह लेकिन काम आपका उतना लखी नहीं आए तो आपका तो गलत है कर दिला इस व लोगं फूसीं में जीते संभी लिखा है.. यह क्या है अधीकॉण है यह जैदिकॉण नहीं आप कहा उब हर्गे काहन नहीं कि आधीकॉण के नहीं है इसलिए नहीं है क्योंकि जो अधीकॉण होता है वो लिसकी जात़ होता है और 179 हे लिए एटी यह क्या है इस्ट्रेट एंगल है न हिंदी में इसे था है रिजू कॉन ऐसा कुछ बोलते हैं यह यह रिजू कॉन है अधिक नहीं है एक महत्मा एक दिन हमसे पूछ रहे थे वाट सब्सक्राइब की बताओ गुरुजी हमारे मित्र हमें दिखा रहे थे कह रहे थे बोल रहे हैं गलत है गलत है इसमें कुछ वह कह रहे थे कि आप कहते हैं एक सो उन्यासियंस का कौन तो अधिक नहीं है तो उनका यह सवाल था कि 179.2 या 0.5 अगर है तो वह कौन सा कौन है देखो भया यहां प्याइच जी तो हम लोग कर नहीं रहे हैं अगर इतना डीपली हम जाएंगे तो यह सब नींद में आ जाएंगे और मुह में भी अच्छा लगेगा इसमें दिमाग पकाने में यह डीलेड वाले हैं बेसिक मेहत पड़ रहे हैं एक परकार से आपका जितनी मतलब इतनी पर सब्सक्राइब कर सकते हैं आपको जितनी जरूरत है उतना ही जरूरत है कि यह समझ जाएं एक एक के अंतराल पर कि 179 तक अधिकोंड है यह अधिकोंड नहीं अब इसके बीच में अगर घुसोगे तो पॉइंट-पॉइंट में बहुत कुछ होता है कि अधिकों के लिए या फिर तुम कंपर्टीशन की भी परिक्षा दोगे तो तुम्हाई लिए जरूरी नहीं अभी कहीं भी ऐसा मिलता नहीं है तो बस ऐसे लोगों के लिए यही है हमारी तरब से भी आओ घर में जितना खाना बनता है केले नहीं डखेल जाते हो थोड़ा थोड़ा साब लोग को मिलता है ना इतनी तुम्हाई लिए जरूरत है उतने लोबस तो बस वैसे यहां पर इतना ही जरूरी है आप लोग समझ तो 91 से ले करके 179 तक जो कोण होता है वह अधिक कोण होता है 180 का जो होता है वह रिजू कोण होता है इसे इंग्लिस में स्ट्रेट अंगल बोलते हैं अहिए और जो 181 से स्टार्ट होता है वह कौन सा होता भाई हम तो बोल रहे थे कि पढ़ाएंगे नहीं लेकिन पढ़ाने लगे मतलब मजा भी आने लगी अभी तो मैंने एंगल शुरू नहीं किया लेकि अभी मैंने कौण पढ़ाना शुरू नहीं किया है इसी लिए पतल यह एक अलग दिसा में जाता है जैसे अगर मैं इसको पढ़ाओं आज ही पढ़ादू क्या मुझे लग रहा है कि आप लोग सेर कर रहे हो क्या कल पढ़ाएंगे कल पढ़ाएंगे एक नए मूड में अच्छा रहेगा तो कर भक का पढ़ाऊंगे डीटियल में इसमें कुछ कोन होते हैं जो अदूतिये मतलब जान रहो अदूतिये का मतलब जैसे अगर एक अच्छी भासा में बोलें तो जैसे सूर्य चंद्रमा थारे थारे नहीं शूरी पही पूलेंए चांद भी अगर सूर्य भी बोलेंगे तो स पाइना उछित नहीं ऊगा क्योंकि सूर्य के आएक तारा है अब को मौतबशनी केवा शोक अलाग अनलक चीजप है थोड़ा सा आप लोग को मालूम है सूर्य में यह याज है रहा आते आ का है कि इसलिए लोग चांद के पार जाते हैं कि को कोई कहरा सब जूट अभी बात करेंगे लाश्ट में इस टॉपिक पे आप लोगों को एक दर्द भरी प्रेम कहानी सुनाएंगे हम संडे को दिल थाम के बैठिएगा बांद बांद के कसके संडे को सुनाएंगे हमारे एक दोस्त हैं पंकर जी उनकी यह बिल्कुल सची कहानी है और काफी करीवी हमारे तो मुझे मालूम है मैं बहुत दिन से आपको सुनाने वाला हूं उससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा जिन्दगी अनुभा बहुत देती है वह सिखाएंगे हम आपको सुनाएंगे अ सुनने कोंड सम कोंड और समपूर्ण कोंड और रिजु कोंड यह अदूतिये हैं यह क्या है यह अदूतिये हैं अदूतिये का मतलब यह एकका एक्थी होते हैं बस एक एक होते हैं जैसे सुनने कोंड की अगर बात करें तो सुनने कोंड जीरो डिगरी का कोंड सुनने कोंड होता है संपूर्ण कोंड की बात करें तो 360 हंस का कोंड संपूर्ण कोंड होता है वैसे तो संपूर्ण कोंड बाद में लिखना था रिजु कोंड पहले लिखना थ तो एक सो अबडिती एकक दबल नहीं मैंना प्लेकिन अगर हम निवी और कि बात करें जिए अधिक कोन की बात करें इसके इनके एक साथ में अधिक ऑदेर सारे होते एक प्रकार से यह बेवफा वते हैं कि इसके मतलब मतलब से मैंने एक दिन बताया था ना इसलिए अछिसे लिए आप दिल से अच्छे अच्छे दूर रहना तो दिल से अच्छे लोगों को दिमाघ वाले ना बहुत बूरा पटकते हैं ऐसे नहीं नहीं तो बात क्या हो रही थी नहीं मैंने ये सब क्यों इनको मैंने कहा अभी कि अधिक होते हैं लेकिन यह बहुत सारे होते हैं अगर नियून कौन की बात करें तो वन डिगरी से स्टार्ट करें वन टू फाइप नाइन कुछ भी लेके 89 तक इतने भी है वन टू आल कि नियून कौन कि सिबार नहीं है एक नहीं है दो नहीं है यह पूरे पूरे 89 कि अतने अ hired गरॉच अगर अधिक बकुड कि बात करें तो इनकी भी कहानी कुछ वय से ही सिंद्यंके काँनिक वाई सभी सब्सक्राइब अगर आप 150 अंसका कोण कहेंगे वह अधिक कोण हो गया कि 110 अंसका कहेंगे वह अधिक कोण हो गया यह ऐसे प्रेमी जोड़े होते हैं न जो दूसरे खुपड़ी भाद रखके भी कासम खाते हैं भगवान का सम तुम्हारे अलमा हमारे जिंदगी में लेकिन सच नग Kommentare लेकिन में क्या होता है कि उनको छूड़के बाकी जिन्दगी पहोत कोई होता है अ ऐसा पूल सही बोला की नहीं मैने अ है कि सब्सक्राइब दूनिया के सामने हंसते हैं लेकिन अंदर में क्या होता है वह उन्हीर को समझ में आता है यहां पर जो लोग दात निकाल रहे हैं उनको भी पता है क्या तकलीफ है अंदर से तो फिलहाल यह क्लास ही पर इंड करते हैं मुझे लग रहा है कि आज का यह क्लास है वो बंद कर देना चाहिए क्योंकि बहुत ओबर हो रहा है यह टॉपिकल डीटियल में पढ़ाएंगे आपको विस्तार से पढ़ाएंगे कि को एक्सपीरियंस बहुत है कोई बोल रहा है अंदर से हमारे भी एक आत्मा है एक्सपीरियंस है नहीं हो गया मतलब था नहीं पहले बस धीरे-धीरे हो जाता है जलिए तो फिर आज के लिए यहीं पर इंड करते हैं किसी का कोई सवाल है तो बताईएगा लेकिन संडे को याद दिलाना वो कहानी जरूर सुनाएंगे क्योंकि एक्सपीरियंस बहुत अच्छी चीज होती है लेना चाहिए कहीं भी मिले को अधी उप्राथ से भी हमें सही रास्ते पळे आते हैं इसलिए घबराना नहीं जो भी लाइप में होगा मान के चलिए सब अच्छा हो रहा है कि चलते हैं फिर कि आज के लिए इतना ही बहुत-बहुत धन्यवाद आप सभी को दिल से थैंक्यू जो आप लोगों ने इतना देर देखा कम से कम उमीद है बहुत कुछ सीखा भी होगा बहुत फालतू बातें भी हुई है जरूरी था वो भी थैंक्यू बनता है ठीक है जब एकट कोण बनेगा हम बात कर रहे हैं एंगल के बारे में एंगल एनी कोण क्या होता है इसकी परिभासा क्या होगी जो सरल रेखाएं जिस जो सरल रेखाएं जिस बिंदू पर मिलती हैं उनमें जो जुकाव होता है उसी को कोण कहते हैं जैसे यह दो सरल रेखा आपस में मिली इस पर क्या एक जुकाव है जहां पर मिल रहा है यह पिर ऐसे भी हम कह सकते हैं कि यह रेखा एक यह है इसमें भी यहां पर जुकाव है यहां पर क्या एंगल बन रहे हैं यहां पर सभी क्या है कोण बन रहे हैं जो लोग परिवासा लिखना चाहें लिख लीजिए जो सरल रेखाएं जिस बिंदु पर मिलती है उनके बीच के जुकाओ को कोण कहते हैं निदी मौर्या अर्राम लखन जी सबको समझ में आ रहा है न ठीक है अच्छी बात है मैं इसको मिटाता हूं आगे बढ़ते हैं आप लोग यह बताओ भई कि कोण कितने प्रकार के होते हैं जो चात्र कल वाली कलास में जुड़े थे उनको पढ़ाया गया था कोण के कुछ अंस लेकिन मैंने कहा था कि आज मैं एंगल की सुरुवात करूंगा और आज मैं सुरू से पढ़ाऊंगा न तो ठीक है मैंने स्टार्टिंग से ही स्टार्ट किया है एंगल हो गया क्या है यह एंगल आप इसके बारे में समझ गये नदे तैया लिखाना न ए एंग मैं कलसु बहुत अच्छे भाई लकी जी ने बताया साथ प्रकार के होते हैं दिव्या लए पटारे चार प्रकार कि कोण होते हैं अकांछा भी पांच परकार की बतारी अनुसाथ प्रकार के मतलब आप लोग कौन-कौन से गरहा से आयों है कुछ मंगल से हैं कुछ चंद्रमा से हैं कुछ विरसपति सुकर सभी है क्योंकि ये सब आला गला गुत्तर बता रहे हैं आखिर अगर सही जबाब है तो एकट ही होगा ना अब तो नहीं होगा ना देखिए हम लोग यहां पर कितने परकार से होते हैं कितने परकार के होते हैं उनकी बात नहीं करेंगे मुख्यता में में जो बात करेंगे जो हम लोग जानते हैं पराया पढ़ते हैं वो साथ परकार के ठीक है साथ परकार के लिखिए नीची अगली हेटिंग में डाल दीज ए कोणों के परकार कोणों के परकार च्छल theo फा पहला होता है न्यून कोड जिसें इंगल्ष में अक्यूट एंगल बोलते हैं एक्यूट एंगल पहले आप लोग लिख लिजीए फटा फट ठीका है लिख लीजिए साथ साथ में लिखते जाएए क्योंकि यह mathematics है बाबु भीया यह mathematics है लिखते जाएए अगला है right angle बसे पहले लिखिए एप्टिवस एंगल एंगल यानि अधिक कोण की वाला लिखिए और राइट एंगल यानि सम कोण आतों प्रकार के लिख लीजिए फटाफट ठीक है देर आर सेबन टाइप आफ एंगल बिल्कुल सही बहुत अच्छे बिद्दासागर जी देर आर सेबन टाइप आफ एंगल अगला है स्ट्रेट एंगल स्ट्रेट एंगल जिसे रिजू कोण बोलते हैं क्या बोलते हैं बही रिजू कोण बोलते हैं यह आपके फोर टाइप के एंगल हो गए फटापट लिखते जाएए अगला फाइप वाला है कम्पलीट एंगल कम्पलीट एंगल कम्पलीट एंगल यानि संपूर्ण कोड संपूर्ण कोड आपने सुना होगा बहुत सारे कैमरे अगरा मिलते हैं जो कहते हैं कि इन सु साथ मतलब चारो तरफ कि पल्लक राय कि अजी बिल्कुल कमेंट आप का रहा है और गाइज भी आपको देख पा रहे हैं चलिए आगे बढ़िए अगला है जीरो एंगल तुन ने कोड और रिफ्लेक्स एंगल पहले रिफ्लेक्स वाला लिख लीजिए रिफ्लेक्स एंगल स्पेलिंग साही लिखाऊ ना ना बेसे बोलते हैं ब्रहत कोड और जी यानी 7 वाला है जीरो डीगरी एंगल ना इसे बोलेंगे जीरो एंगल क्या बोलेंगे जीरो एंगल सुनने कोड तो यह आपके साथ प्रकार के कोड होते हैं इनके बारे में कल मैं देमो दिखा चुका हूं आज पूरी पिच्चर दिखाएंगे माया देवि बिलकुल जीरो लेबल से ही सिखा रहे है याँ पे इंछ जात्रों को बेसिक मैट्स जॉईन करना है बिलकुल सुरू से नीचे स्क्रिन पर नंबर चल रहे हैं उन पर इंपके संपर करिए आपकी सारी समस्याों का समधान बताया जायेगा जो भी आप जानना चाहते हैं कलास से संबंदित चलिए अब हम यहाँ पर detail बात करते हैं खातियों सबसे पहले अगर हम बात करें acute angle क्या होता, noon cone क्या होता है तो यह ऐसे cone होते हैं जो 90 से कम होते हैं क्या होते हैं 90 से कम होते हैं बस आप इतना जान लो लेकिन 0 degree से बड़े होते हैं सूने cone से बड़े होते हैं 90 से अधिक होते हैं तो जैसे कोई बी angle ऐसे भी बना जाहने है अगर ऐसे जुका हुआ है ऐसे बना जाहें और उनKA अगर इधर वाला कोंड कहेंगे तो नियुन कोंड नहीं होगा अगर इधर को जूकी है लाइन ऐसे हम इधर वाला नियुन कोंड कह सकते हैं यह अगर इसको बी लिख दें इसको ए लिख दें तो हमारा बी वाला नियुन कोंड हो सकता है लेकिन ए वाला नहीं हो सकता है क्यों इसमें mathematics में PhD करने वाले हैं बहुत जदा डीटीयल में पढ़ने वाले उनके लिए नहीं अगर तुम यह कहो क्योंकि बहुत से बच्चों के सवाल आते हैं मैंने देखा है गुरुजी 89 वाला तो बता दियो 89 वाला तक नियुन कोड़ है अब आप कहोगे कि नब्बे से सम कोड़ है तो इस बताओ 89.1 89.2 अगर दसमलों में जाएंगे तू कौन सा कोड़ होगा तो देखो भाई यहां पे हम इतना डीटीयल में अभी नहीं पढ़ा रहे हैं और इसकी जरूरत भी नहीं है न कहीं पूछा जाता है इस पर चर्चा करेंगे तो कहानी लं अगला है अप्ट्यूस एंगल यानि अधिक कोड अधिक कोड क्या होता है अधिक कोड क्या होता जानते हो कि यह ऐसे एंगल होते हैं जो 180 से अधिक होते हैं नहीं 180 के अंदर होते हैं यह 91 से ही श्टार्ट होते हैं और 179 तक होते हैं चैसा आप लोग दो दो अधिक कौन बताईए सबसे पहला जबाब जो देगा उसका नाम में बहुत तेज से लूँगा और उसको एक सर्प्राइज भी मिलेगा चलो कि परभाद इपक किलपा कि नपे से अधिक और 180 से कम बिल्कुल कम लेश्ची करेक्ट अधिक कि पहला जबाब जो मैं पूछा हूं उसका कौन देगा भई पंकज गौतम बता रहे हैं बहुत अच्छे पंकज बेरी गुड अधिक और पंकज की बाद बहुत से लोगों ने बताया है प्रीती रचना नेहा गुपता नेहा गौतम दीपका पटेल ठीक है आप लोग समझ गए 91 से अधिक 179 से कम वह अधिक कौन होता है यानि अगर हम बात करने कुछ एक्जांपल की जैसे 95 हो गया 105 हो गया 120 डिग्री हो गया 135 हो गया 160 हो गया 150 हो गया अधिक कौन है इनके बीच में और जो भी छूट जा रहे हैं वह सभी अधिक कौन है समझ गए ना इसमें कुछ बताना नहीं है आगे आप भ्यास प्रस्ण होंगे तो आप वहां से क्लिर कर लिजिए अगर पुराने जमाने से जोड़ें पुराने जमाने में कि बताना अपने सुनाओगा पती बरता नारी कि नोग सुनें पती बरता नारी मतलब जानते यह यह सअनुप भगवान कब रच करते न कि वह पती बरता होती थी बरता में कुछ अंस मुझे याद हैं कि मुझे कुछ बात हैं जो याद है कि अपने पती का नाम नहीं लेना, उनके खाना खाने के पहले खाना नहीं खाना चाहिए और जिब्लोना चाहिए, स понял नहीं जोया होता है, लेकिन आज और जमाने पे लागुन नहीं होता है, तो आजकल तो लोग फलानेक नाम लेके बुलाते हैं वो अलग बात है क्योंकि लोग बदल रहे हैं दुनिया बदल रही कहते हैं तो यह मैंने वर्ड जो भी बोला इसको क्यों बोला इस कॉंड से क्या संबंध है उसका कि कौन से ये संभंद्ध है जैसे मैंने कहा था ना कि पतीबरता में फीक है लोक कर आपक है संबंद्ध होता है रिलेस्ण होता है इसे समझ लीजिए पर उसमें और कोई गुंजाइस नहीं होती किसी और की नहीं तो वैसे इसमें चार होते ना आपके जैसे सुन ने और मैं ने पट बाद पती वर्तान यारी के काश्बेंड होते हैं एक त्रहाधिक नहीं होते हैं वाकि मॉर्डर्न में किसी को कुछ कहने तक को पूरा नहीं मानी हेगा मतलब मेरा शमझियेगा नहीं तो कोई कुछ और मतलब निकाल ले हुँ को मिकान में cancers एककाइकोन होता नव्वेखा पूछु है कि दित ना यह यह कौण में 180 में एकका एक एक एकए यह निगे लेकिन हम नीवन की बात करें या अधिक को बात करें यह माड़न जबाने के अब यहां पर जहां में नारी नारी बोल रहा था है यहां पर पुरुस भी हो सकता है तो यहां पर सिर्फ एक की बात नहीं हो रही है सब समान है इक्वल है ना आएए देखते हैं तो तीन कोण मैंने ऐसे बताए जैसे एक ब्रिहत कोण एक अधिक कोण और एक निवन कोण यह एक से अधिक होते हैं यह ना तो पतनी वरता होते ना पती वरता होते हैं यह मडर्न जमाने के हैं विदेशों का मान लो जैसे आपको पता है विदेशों में जैसे अमेरिका हो गय सब्सक्राइब को पता नहीं होता है कि यह सब हमारे यह चलता हमारा देश सुद्ध है अपर साथ जनम जनम का साथ होता है बातचीत बले नहीं हो पिटाई रोज होती रहे लेकिन साथ नहीं शुड़ता है करड़ तो यह में इद घैना था ईय कि अधिक कोड़ और उसक्राइब प्रियहे यहीं तीन समझने वाले लिपी यहीं तीन संजने वाले ब vita कोण्ड में से लेकरके 89 तक क2018 अधिक खुरमें 91 से लेकरके 179 तक अधिक होते हैं और ब्रीफित कर में 181 में ऑने 181 से लेकरके 359 तक पर खत्युद करूंग होते हूं कि दिए cya ör Igloo Saudi착 मैंने ज़िखा डिनी भी आशनकी से चुरु और 3609 पर खत्म इसके बीच के जितने भी अंगल होंगे, सभी ब्रिहत कोण होंगे, रिफलेक्स अंगल होंगे, क्या होंगे, रिफलेक्स अंगल होंगे, अब ध्यान देना आप लोग, और बताना, अगर मैंने लिखा 190 अंस का कोण, तो ये क्या है, अगर ये ब्रिहत कोण है, तो आप लोग होगे सी और अगर यह अधिक कोन है तो लिख के बोलोगे लेकिन कोई भी नहीं लिखना चलो बताओ कि या सी क्या हो जल्दी करिए फटा-फट बताइए फटा-फट चलिए क्या आएगा जिल्पा कैसरवानी ठीक है ट्राइए करते के देखिए फटा-फट चलिए जल्दी जल्दी बताते रहिए ठीक है ओके जीपका पटेल अन्नू कमलेश पंकाच तो सभी समझ रहे ना इनका सी जो बोल रहे हैं उनका सही है जो लोग सी बोल रहे हैं उनका जटो लोग बीडम ऊंनका तो बिल्कूल ऊंत बोलते हैं आप लोग दो2-2 एक्जांपल बताईए बताईए दो दो बताईए पोचिस करिए एक बार सबसे पहले कौन बता रहा भाई ये फलानवा की बीबी कौन लिख रहा है प्रीती ये लोग पढ़ रहे हैं कि मजा ले रहे हैं अभी फलानवा की मम्मी भी आ जाएंगी अनुपम जी बहुत अच्छे अनुपम जी ने सबसे पहले बताया है दूसरे नंबर पर क्यूट फीजा खान है और तीफरे नंबर पर सुप्रिया तिरपाठी अकमल लकी कमलेस और कौन है भाई जल्दी जल्दी बताए रही है नित का और है 151 से अधिक होना चाहिए 359 से कम होना चाहिए अछ अगर यह 359 की जगा पर 3060 हो गया तब क्या होगा है अग्यों स्मस्टा गउगा तीन संट्कों middle teammate एब прекрас थे और झांब섯रche जल्दी बताए और देंगा werth का नहीं कांदा हो जाते है संबली टेंगल बहुत अच्छे बाई दीपंदर जी संपूर्ण कोण..? संपूरुनुकोण थेृता देभी holds बहुत अच्छे.. डिक है.. तो आप लोग समझ के बारे में कोन का प्रकार समझ गय अब इसका जो चैप्टर था ना ये चैप्टर भी खतम हो गया 10 वाला 11 चैप्टर पढ़ना पढ़ेगा जिसमें त्रिभू जो गयारा पढ़ेंगे अगली चैप्टर में मुझे नहीं लगता कि इसमें और कुछ बचा है अच्छा आप लोग वह बताईए नियून कोण का तीन तीन इक जांपल बताईए जल्दी बताईए नियून कोण के तीन तीन उदारन बताईए पोचिस करिए अन्नु सुकला बोलो ना जो लोग यहां बोल रहे हैं अवे यहां पीटना भी शुरू कर देंगे अरे यह पागल डाई टाइप के कुछ लोग है ना अगल बगल वह यह चिल्ला दे दिपेंद्र आर्थिक हम 85 मैंने पूछा था नियुन कोण मतलब 89 से कम होना चाहिए बस आप सबी समझ गये तो एक बार में एक सूर में बोली है यस यस अबी समझ गये ना कि वीक है आप लोग कौण समझ गये और बार रेखाख समझ गये रे खाखंड समझ गये और किरंड और मुझे नहीं लगता कि इसमें और कुछ बच्चा है कि इससे ज्यादा और क्या पढ़ोगे फास समेस्टर में बच्चे की जान लोगेगा अब इतना दा बहुत है कि अब फास समेस्टर में पढ़ लोगे तो अगले हम का करोगे कि यह हो गया खतम इसमें क्या और बचा है कुछ समझ में आ गया न नहीं wise के लया मुझे रही है रही नहीं अए गया कर दो अब कुछ नं कुछ होता रहेगा ऐससे इसके बाद क्या है तिर्भूज वाला चैप्टर है वैसे तो हम अगले चैप्टर में खुशी गए हैं अब कुश्चन सुनिये और जबाब दीजिए ध्यान से सुनिये ध्यान से सुनिये कान खोल के पानी मनी डालो तेलो लगना सुनाई पढ़ रहा हो तो सुनिये पहला आप्शन है 180 पहले आप्शन लिखूंगा फिर मैं कुश्चन पूछूंगा ध्यान से सुनना इसमें से आपको कोई एक आप्शन करेक्ट सेलेक्ट करना है दिख रहा है नहीं सबको दिख रहा है ना यह बताइए आप सभी लोग कि सम्दुबाहू समकों तिर्भूच के दो कोणों का योग कितना होता है सम्दुबाहू समकों तिर्भूच जल्दी बताइए सम्दुबाहू समकों तिर्भूच दो कोणों का योग बताना है अंजली बर्मा देखा कमलेश अनुपम माया नितिन सुप्रिया पलक ठीक है कोशिस करिए आप लोग अगला कुश्चन इसी में आपको जबाब देना है अब मैं ज्यादा ने लिखने वाला हूं बताऊंगा भी नहीं अफ़ी सब बताऊंगा मैं सब पढ़ाया हूं भी कलेर करूंगा है के सुनिए उन्फेण होड़ा है सबसे पहला जबाब आया है इसमें अगर हम देखें तो क्यूट फीजा खान का बहुत अच्छे नब्वे अंस असनेया फिंग दीपका प्रटेल सर्था प्रीती माया दिपेंद्र कमलेश पंकाज अखलेश अंजली ठीक है सही है कितना नब्वे होगा किसी भी चाहे वो आयत है या वर्ग है उनके परतेक एंगल जो होते हो नब्वे नब्वे के होते हैं चीक है अगला कुश्चन सुनिए वर्ग की परतेक भुजा क्या होती है उवर्ग यानी स्क्वायर की परतेक भुजा होती है समान होती है असमान होती है बराबर होती है समांतर होती है इन में से कोई नहीं तोनी अदो कि कुछ हम नम के पीछे पड़ रहते हमेरा नाम नाश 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 पान नाश और उत्तर बताते हैं जो लोग पहले उनका नाम बोलते हैं अब कहो कि हम याद करके आए यह सब नाम तो हम याद नहीं किये जिनका नाम हमें पहले दिखता है उनका नाम बोलते हैं कि वर्ग की परतेक भुजाएं बराबर होती हैं देखिए यह सब चीज भी आपको आनी चाहिए नहीं तो फिर कहेंगे कि यह तो सिलेबस में हाई यह नहीं नहीं है यह बगवानी तो बाहरेस दे दिए चोटी-चोटी चीजें अब खाना खा रहे हो तो बरतन में तो खाओगे ना आथ में लगे जमीन पर रखके दखाओगे नहीं अब यह थोड़ी कोई बताएगा अब बरतन में लेके खाओगे खाना खाना है तो अब तुम खुदी समझ लगा बरतन हम खाएंगे वैसे कि पढ़ना है ऐसा कुछ नहीं लेकिन आपको आना चाहिए तो आयत की भुजाओं में क्या होता खासियत इनकी सम्मुख भुजाएं आपस में बराबर होती हैं सम्मुख बराबर होती हैं बस सब नहीं यह आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं अगर यह साथ है तो यह सब बराबर होती है चारों तरफ से कि किसी का नाम लेके नहीं बोला कि आप बोल रहें नाम बोलने को काये को परिषान है आप लोग काये चिड़ रहे हैं हाँ चलिए आगला कुश्चन सुनिए ध्यान से नब्बे से अधिक और 180 से कम माप के कोण किस परकार के कोण होते है जंदी बताइए नब्बे से अधिक और 180 से कम माप के कोण किस परकार के कोण होते है नब्बे से अधिक और 180 से कम आप्सन सुनिए पहला आप सने निवन कौण दूसरा अधिकौण दीसरा सम कौण और चोथा सम पूर्न कौण आफों अप्सन भी और भ Giright कौण खुशी के लिए तुमारी चलो छल दिबताईए तेज से बोलिए हाँ हाँ बोलिए चल्दी बोलिए जब भगवान बुद्धी दे रहे थे इनके भूंक लगी थी ते नहीं लिए बिल्कुल सही इसमें जो सबसे पहला जवाब आया है देखिए यहां पर एक दूर बकलो टाइप के बैठे हैं है कि मुझे आवाज नहीं निकल रही मुझें गोपर रहे हैं इन बार पूछ रहे हैं एक बार बोल रहे हैं यह हमारे जो आनलाइन वाले यह अच्छे कमलेश जी का सबसे पहला जबाब था कमलेश जी बहुत अच्छे बेरे गुड अधीप का नेहा अच्छा कोई कहरा सर इसमाइल तो कर रहे हैं मतलब क्यों भाई मैंने कहा था कि इसमाइल नहीं करें क्या अच्छा जो बताया था वह हाथसा वाला का छोड़िए ओसब्जाने दीजी और यह क्या होता है नब्वे से अधिक और 180 से कम चाहे तो यह बोलें और चाहे तो सीधा-φिदा बोलें कि इतना तक इतना फेवह इतना तक या इतने के बीच में या दिक होता है निवन कोण वो दूल कोन तक होता है यसमें नब्ब्ब से कम होता है नब्बब से अधिक नहीं वहता है ने उन कौन केवल 89 तक होता है पुलागर कुश्चन सुनिए ध्यान से अन्य और बताते जाएं देखे इसमें अभ्यास प्रस्न है कि एक सो असिंस के कौण को क्या कहते हैं एक सो असिंस के कोंड का क्या नाम है पहला आपसन है संपूर कौण दूसरा सुनने कौण दीसरा है रिजू कौण और चौत है बरियत कौण पताइए रचना रैसमी सिंग लाइब कलास के साथ साथ आफ लाइन में इस्टूडेंट कलाफ ले रहे हैं अच्छी बात है आफ लाइन में ले रहे हैं बढ़िया है चलिए ठीक है तो आप लोग समझ रहे न मेरी बात की नहीं अरे इस्टूडेंट नहीं है इस्टूडेंट के ममी बापा है जो यहां पर है यह अब इस्टूडेंट के काविल नहीं बचेते लिए आप लोग समझ गए होने बने अभी क्या पूछा की 138 कсем क्या को क्या बोलते हैं उसका नाम क्या है बर्यात कोण है अधिक भी कोण हे संपूंड कोण है हो सकता option बदल गया हो इसका सही जबाब हैं घुए क्योंड बोलते हैं क्या बोलते हैं इस ट्रेट एंगल जो सीधा फीदा जाता है कि करें है कि समझ गए ना कि एक और बताईए कि दो समांतर रेखाओं के बीच की दूरी सदयों होती है कि समांतर रेखाओं के आता है कि समांतर र्यां के बीच की दूरी केении का होती है कि समांतर रोती है समाँ होती है कि का होती है सबसे पहला और सही युपर दूतरे नंबर सक्स्याचत जिनका नाम है सब जली और 5 पर हम सब के साथ लगत बाइसे नाम आई को मेंन अनंत प nellडा पक्राइब आई लौनut गोल देदो अपना ओक और मैं बोलूं ओवन तो नोग थहां हमें क wheat क SUPER SEM AHave लोती है हमेशा बराबर होती मैंने बताया था कि रेल की पाटरी इसका एक्जामपल है छोड़ेंगे न हम सथी स्टार्ट procs अक्पसमें कभी basics ऑफ में ऊदर को चलीक और फुछ राजकां अठीने मिरा तो इनके बीच की दूरियां हमेशा आपस में क्या होती बराबर होती है एक समान होती है ऐसा भी बोल सकते हैं यह हो गया मुझे लगता है कि इसमें सब कुछ हो गया है और भी कुछ सीखना किसी को वहां रेखा जो एक बिंदू से दूसरे बिंदू तक लगतार दिषा बदलती रहती है वो क्या कालाती है पताईए जमेटरी ले के जाना पड़ेगा एकजाममें ले जाना तो गड़बड नहीं है सब्सक्राइब कोई फिघर बनाने का सब eyli एक औरल लेंget के उसमें का मा具 नहीं क्यों निए बद रहा है कुछ लुग कपढ़ेंगे कि अधिक है बहुत अच्छे कोई त्रियक बता रहा है कोई वक्र बता रहा है को यह इन्हें कर्ब बोलते हैं सुद्ध मासा में वह रेखा जो एक बिंदू से दूसरे बिंदू तक लगातार दिसा बदलती रहती है मतलब उसका कुछ निश्चित ही नहीं है कि जाना कहां है चले कहां से हैं अब ज्यादा कुछ बोलते हैं तो लोग कहते हैं आप बढ़ाते कम बखवा ज्यादा करते हैं इसलिए नहीं बोलेंगे यह ऐसे हैं जाज इदर को चली जाए जिदर को मूड बना उदर को गई तो य यह क्या करव राक्री इसमें यह ने दो चीज बताया था हो ऐसे क्लोओज बताया था एक पंडक बता concur बताया थाρ पंद सत्थ्र UP она ऑने लाग और छील उन्हों होता है कि अगर वह वक्र कर जिसका स्ट्रिंग और इंडिंग और दोर्व Спव yht है समान है कि दोनों समान है तो बंद वक्र होगा अगर दोनों अलग अलग है तो खुला वक्र होगा सौरब तिर पाठी बहुत अच्छे तो यह हो गया एक कुईस्टिन और वैसे इसमें इससे ज्यादा कुछ था नहीं और ग्यारा भी वज़िगे आज कलास देर में सुरू हुई ना साड़े दस बज़े हुई तो आज साड़े ग्यारा बज़े खतम होगी कर बकर बकर मत बोलिया आप लोग डिस्टम मत करिया और लोग को ठीक है चलिए इतना हो गया नहीं दिखरा थे यूटूब पर देखिये ना आप लोग हो गया मुझे नहीं लगता इसमें कुछ बचा है हाँ अगला चैप्टर में आप तिर्भूच के बारे में पढ़ेंगे देखिये इस समय कुछ बहुत डिस्टरब चल रहा था जो लोग बोल रहे थे पिछले दस दिन से कुछ ज़्यादा ही डिस्टरब था जिंदगी चल रही थी आप इतना जान लीजिए मैंने बताया था पुरी स्टोरी हम आपको संड़े को बताएंगे क्या बात है कैसे क्या है क्या क्या घटना है सब बताएंगे संड़े को अब लोग ध्यान से सुनिएगा बिल्कुल दिल थाम के रस्ते उसी से बांद के आईए गहां तो ठीक है मुझे लग रहा कि बंद किया जाए हो गया इतना टाइम बहुत है ना यह चैप्टर खतम हो गया कुछ कुछ अगर पूछ लें आप लोग बता दीजिए तो अच्छी बात है जो पढ़ें है थोड़ा रिवीजन कर लीजिए जाना नहीं भाग के तुनिए और बताईए चलिए बताईए दसामलों में बदलिए चेंज इंटू डेसिमल डेसिमल में आपको इसे कनवर्ट करना है पहला आपकी कुछिश्टन है 45 परसेंट अब यह रिवीजन है अलग चीज है इस चैप्टर से सम्मंदित नहीं है 45 परसेंट को डेसिमल में कैसे चेंज करेंगे आप लोगों की जनकारी के लिए बता दूं यह कलास रेगुलर सब्ता में तीन दिन लाइब होती है पंडे ट्यूजडे और बेड़नस्टे कभी कभी आफ़त जैसे मुसीबत आ जाती है तो तीन दिन भी नहीं होती है तो अगर हम सकुसल रहते हैं तो चलती है तीनों दिन ठीक है पता देता हूं देखिए इसमें अगर पर्सेंटेज हटाएंगे तो हमेशा 100 से भाग करेंगे और जब 100 से भाग करेंगे तो यह आ जाएगा 0.45 समझ में आया तबसे पहला जबाब आया था इसमें दीपिका का बहुत अच्छे दीपिका जी बेरे गुड अलुपम अगला नेक्स्ट कुश्चन यह बताइए वन सेबन पॉइंट फाइप पर्सेंट इसको आप अगर दसमलों में चेंज करेंगे तो क्या आएगा जल्दी बताइए फटा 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 उद्धी नहीं काम कर रही क्या कि 1 Rat capturedisme पॉइंट फटा परसेंट चलेड़ है फटा फट बताइए भई भाई प्वभाई फटा बताइए् कुश्चन नंबर पी मान लीज्यश को 0.1 टू है इसको बताइए अवसको चोड़िये इसको प्रप्रेंटेज में बदलिए क्या करिए पर्फेंटेज में बदलिए जल्दी बताईए कितना पर्तिसात आएगा ये देखिए पर्फेंटेज में बदलने के लिए सदयों 100 से मल्टीपल करेंगे बताया था ना और कर्चिन हटाना तो भाग करेंगे तो बाई सीधी सी बात है इसे पर्फेंट में बदलेंगे सौ से गुड़ा करेंगे तो इसको हंडेट से मल्टीपल करेंगे किया जाएगा कितना वन टू जबल जीरो लगा दोगे दोंग पर दसमलो कुल मिला के फाइनल में बार आएगा कि इसका सबसे पहला जबाव आया था दीपका पटेल दीपेंद्र यादो अधी जी गलत यहाँ पर पर फेंटेज नहीं लगाना यहाँ पर पर फेंटेज नहीं लगाना गलत हो जाएगा कि पुझे सोरी स्वरी यहां पर लोगाना है यह वह पर नहीं लगाना चच्छा यहां पर सब Tag कि शन में नहीं लगाना है उ करेको छाइव बराते चले गए लेकिन तब लोग जैसे नहीं कुछ आलक नहीं दिख रहें चटक मटक दुला कन्फ्यूज हो जाएं गरवाले की दुला कोने बराती कोने यहां पर इसमें जो आंसर आया है उसमें कुछ उसी रूप में आप लिखोगे जो करना है कुछिशन समझ रहे ने आप लोग बताया था थीक है चलिए इस तरह के आप लोग इनको सबको समझी गए एक छोटा सा और भी प्रस्न है हमारा लाइश्ट में आप लोगों से सुनिए अगर किसी परिक्षा का पूढांग 500 है यह क पूछा हूं कई बार आप लोगों से और इस परिक्षा में कोई बच्चा 360 नंबर नहीं 350 नंबर पाता है तो बताओ कितना पर्फेंट नंबर हासिल किया जल्दी जबाब दीजिए फटाफट कितना होगा 500 पूढांग है 350 नंबर मिल रहा है कितना परसेंट हुआ जल्दी बताइए हो गया है कि सबसे पहला जबाब आ गया है उनका नाम है माया गोड़ प्रिटी क्रियाशन क्यूट फिजा खान देखा कितना होगा नहीं बद्धी दे रहे थे बगवान तो इनको वूंक लग गई थी नहीं मालूम है देखिए मैंने उस दिन बताया था सिंपल सी बात है अगर इस तरह के कहीं पूढांक और प्राप्तांक आपको दिये हैं परसेंटर निकालना है तो का करेंगे जितना पूढांक वह अप सब्सक्राइब से काट दो कि सब्सक्राइब कि इतना या सेबन जीरो सेबंटी परसेंट लोगों को पता होना चाहिए चोटी सी बात है अच्छा एक और बताईए जल्दी से फटा फट बीना उठाए बताएगा हम भी बताएंगे बीना उठाए चलिए बताएगे जल्दी करिए फटा फट करिए अगर यह पूढांक यहां पर 600 हो जाए यह मैंसमा मार्क है और यहां पर जो अप्रेंट मार्क है ज्यान देना तो चार सो हो जाए अप्रेंड मार्क्स तो कितना परसेंट बनेगा किसी परिक्छा में जिसका पुढांक 600 है कोई बच्चा 400 नंबर हासिल करता है तो कितने परसेंट नंबर बनेंगे कि आम लफाज गया ना जल्दी करिए फटा फट कि नहीं आ रहा है कि हो गया इसे अगर आप लोग जो कंपटीशन वाले इसमें देख रहे हैं अगर वह नहीं बता पारें तो उनका तो कुछ नहीं होने वाला उनका भगवानी बाला करें कि अच्छे बहुत अच्छे बच्चे जो परसेंटेज में कुछ बता रहे हैं दस हमलों में आएगा देखिए एक्चुली इसमें कुछ मामला जो जाल है कोई है कि पुडांग तो 400 है 100 से गुडा करोगे 600 से भाग करोगे यह जीरो तो कट गया लेकिन यह अटक जा रहा है यह क्योंकि यह दसमलों में आएगा दसमलों में आएगा तो 66.66 सम्थिंग आ रहा ना इनको ऐसे भाग देलो बिना काटे पीटे 400 को 6 से भाग कर दो 36 36 घटाने पाए अच्छे फिर आप क्या करोगे 25 जीरो उतालो क्यों यह ऐसे तो जाएगा ना इसमें से घटाओगे चार आएगा चालिस बचेगा फिर आएगा आएगा आपका चार अब दसमलों बढ़ाओगे वही आएगा फाइनल में 66.66 परसेंट याद रखना इसको कभी ऐसा नहीं पढ़ेंगे कि 66.66 परसेंट क्योंकि यह 66 नहीं है वह उनली 66 बोलेंगे क्योंकि वह वन से भी कम है ठीक है लक्की निदेश जंगी रामपुरा पावटरा की धरती से पड़ाम जी बहुत बहुत पड़ाम आपको भी नमस्कार लेकिन अब आप कलाश देखिए अब आप कलाश देखिए हो गया आप समझ गये न लेकिन इतने में इतना जिल्लबा दिए यह थोड़ा सा अगड़बर टाइप का था यह वाई कापी पेस्ट वाले को बला करो यह लोग डंडा करके रखे एक और बताईए एक दिन मैंने फिर पूछा था आज मैं फिर पूछ रहा हूं कौन सी ऐसी समसंख्या है जो अभाज जबी है पताईए कौन सी ऐसी समसंख्या है जो अभाज जबी है प्राइम नंबर भी है पाड़ना लिखना तो है नहीं लोग को मुझे लग रहा है कुछ ऐसे भी है कि फटा फट बताईए ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुट सही जबाब है दो कि देखिए जो लोग सवाल करते हैं वन के बारे में तो वन ना तो भाज्य है ना भाज्य है भाई ये कोई भी नियम का पाल नहीं करती है संख्या वन जो है वो ना भाज्य है ना ही अभाज्य है कुछ नहीं तो यह सब रिवीजन हो रहा है एक परकार से अच्छाय कुश्चन और बताईए फिर इसी में यह सब आपके चैप्टर के ही हो जहाए जो सब और इसका अंसर कितना आएगा जल्दी करिए फट से बताई कितना आएगा जल्दी कितना आएगा जल्दी कितना आएगा कि देखे दसामलो वाला बहुत आसान होता है एकदम आसान होता है जिसे हलुआ आप समझेगे ना कितना आसान मुदब बीना मेहनत के मिल जाए देखे इसमें बीना दसामलो के आप इनको ऐसे मानिए कि तीन है यह बारा ही चार है गुड़ाप करी लोगे जारतिया ही बारा और बारा का बारा में 144 आएगा 144 लिख दिया यहां पर एक अंक पर दसामलो था यहां पर दो अंक पर दसामलो था एक में दो जोड़ेंगे कितना हो जाएगा तीन तो फाइनल में तीन अंक पर दसामलो हो जाएगा एक दो तीन यहां पर ठीक है तो 0.144 आएगा एक अंक पर ये दो अंक पर ये इन दोनों के जितने जितने अंक है इनको जोड़ लिया जाता है यहाँ पर वन अंक पर है और ये दो अंक पर है तो दो ये जोड़ करके तीन बनता है तो फाइनल में तीन अंक पर दसमल लगता है अगर यहाँ पर तीन अंक उपलब्ध नहीं है तो संख्या के बाई तरफ जीरो बढ़ा के तीन अंक बना लिया जाता है इसमें देखिए कुछ ऐसे ही होगा यह बारा का गुड़ा पांच में करेंगे तो बारा पंचे साथ यह साथ आ गया है कि यहां पर जीन अंक परेज़र ध्याना तो जो यहां दस्वाइंगे वह पार लगेगा उपल एक अंक और बढ़ा लेंगे जीरो लगाकि यह यहां द्यान रहे वह इदर साइट नहीं नहीं बढ़ा सकते हैं थियो आ हैं यह 50 अनर्ठ हो जाएगा जीरो बढ़ाएंगे लेकिन इधर संक्या के इधर साइट और यहां लगेगा दसमलो देखो तीनंक हो गया इसके पहले जीरो लगा लेते हैं इसकी इज़त बचाने के लिए जुरू-शुरू में बस और यह जीरो कहां से आता है इसके बारे में बताया था जब भाग करते है अगर वन टाइम नहीं जाता है तो पहले जीरो बाल ले जाते हैं फिर दसमलो बाल ले जाते हैं इसले आता है कि समझ में आए न सभी को इस नया ध्याय में हम लोग पढ़ेंगे तिरभुच यहां पर दिख रहा है इनी सब के बारे में हमें पढ़ना है यह पढ़ना है यह पढ़ना है आप लोग इनके नाम बताओ जल्दी से पहले फटाफट इनके नाम बताईए जिनको नहीं आ रहा है वो नो लिख के कमेंट करें यह और नो पता लेंगे सभी पता लेंगे ना चलिए जान दीजिएगा और इसमें कुछ और भी पढ़ना है एक और भी है इन चार खतरनाक आकरतियों के बारे में हम लोगों को पढ़ना है ठीक है चलिए अब एक एक को लेते हैं सबसे पहले का नाम क्या भई रचना सिंग गुडिबनिंग अपनेहा रोसनी कुमारी हां बताईए सबसे फर्स्ट का का नाम क्या है तिरभुज़ क्या है भा squeezed सबसे पहले का नाम कई तिरभुज ग्राइंगल भ तीन भुजाओं से घृए बंद आकर्ति क्या कहलाती है तीरभूजा अगर ऑ यह भी खींच दें और यह बंद ना हो तो यह तिरभूज कुर नहीं अ यह यह तरफ से बंद हो ता इसमें हवा नहीं घुजकर कि एक इस समझ में आ रहा है न मैं क्या बोल रहा हूं तो तीन बुजाओं से घिरी हुई बंद आकरती को तिर्भुज कहते हैं यह हो गया इसके बारे में हर कोई जानता है सभी परचीत है तो हम एक-एक को पकड़ेंगे डीटियल में पढ़ेंगे फिर दूसरे पर चलेंगे बात में तो सबसे पहला हमारा टॉपिक तिर्भूज तो पहले सिर्भुज के बारे में ही गहना अध्यन करेंगे अ चार नह ден करेंगे इसमें दूसरा यometerскशक्त के भेद यानि काइंड़ ट्रैंगल को है इसमें सबकोई की ते बिल्द कितने परकार के होते हैं पताएं ये तिर्भूज कितने परकार के होते हैं में हुँ हाँ किare जिमेश्थ समस्टर वालों के लिए ही क्लास है गया कीतने परकार के होते हैं कि अगर सिर्फ ऐसे बोला जाए कि तिर्भूज कितने परकार के होते हैं तब तो आप लोग तीन नहीं बोल सकते तिर्भूज के अगर हम भेद करें या कि तिर्भूज के काइंड करें तो तिर्भूज मुख्यता तो दो परकार के होते हैं एक तो भूजाओं के आधार पर ह तो दो परकार से बेहीं किया सकता है इस कि कितने परकार के होते हैं तो अपिने च्छे परकार के भी बोल सकते हैं विजाओं के आधार पर और तिन कोणों के आधार पर समझ में आया ना इन बुजाओं के आधार पर और इन कोणों के आधार पर आप लिख लिजिए तिरबुज के भेद यानि काइंड साफ ट्राइंगल हेटिंग लिखिए काइंड साफ ट्राइंगल इसमें आप जब लिखेंगे तो पहले इसमें एक हैडलाइन डालेंगे नमबर एक फुजाओं के आधार पर फुजाओं के आधार पर यानि बेस्ट आप साइड ठीक है कौन कौन से हैं भाई वो फुजाओं के आधार पर तिरभूच कितने परकार के हैं तो सबसे पहला है आपका अब बिसंभाहु तिर्भूज लिखिए फटाफट इसमभाहु ही पहले लिख लो इसमें बहुत कुछ पढ़ना ही नहीं है आप सभी को बहुत ही आराम से इसके बारे में मालूम होगा कि बिसंभाहु या संभाहु यह सम्दुवाव तिर्भूज कैसे पैचानते हैं यानि एक ऐसा ट्राइंगल जिसकी आल साइड इक्वल होती है आल साइड इक्वल मतलब तीनों बूजाएं बराबर होती है वो सम्भाव कालाता है जैसे ये ये बने रहो अगर ये भाईया पांच है सेंटिमीटर चच्चा ये भी पांच है सेंटिमीटर और ये भी क्या है पांच सेंटिमीटर एक ऐसा तिर्भूज जिसकी तीनों साइड आपस में क्या है इक्वल होती है वो सम्भाव तिर्भूज कालाता है संभाहुतिरबुच को इंगलीज में क्या बोलते हैं कमेंट करके बताओ जरा क्या बोलते हैं इसे इंगलीज में दूसरा है बिसंभाहु क्या है बिसंभाहुतिरबुच बताइए उर्वर्सी वर्मा बेले लिश्ट में मिल जाएंगी जी बिलकुल वरसी मिल जाएंगी पिर बेंदर जी नंबर दिया है उस पे कांटेक्ट करिया पड़ नहीं रहे वह पिछले दो घंटे से आप सिरुप एक बात लिक रहा हो बस दो घंटे से विसंभाव तिर्बूज इसका थोड़ा कहानी अलग है इसकी थोड़ी सी अलग है वो क्या है इसकी जो भुजाएं न वह सब अलग अलग होती है यानि ऐसे कह सकते हो जिस तिर्बूच की तीनों भुजाएं आसमान होती है वह विसंबहु तिर्बूच कालाता है यह से आएसे भी कह सकते हैं है लेकिन यह सम्दुवाव जैसे बंदा है तो इसे हम थोड़ा सा और घंचा पैंचा कर देंगे रुख जाए एक मिनिट तीनों भुजाएं अलग-अलग होनी चाहिए इक्वाइलेटरल ट्राइंगल बता रही है आसीता इसीता बहुत अच्छे इक्वाइलेटरल ट्राइंगल बोलते हैं संभाव को इंगलिस में इसको हम ऐसे खीच सकते हैं अब यह सब भी बुजाएं आपस में क्या होंगी अलग-अलग होंगी अगर यह सेबन सेंटिमीटर है यह फाइब सेंटिमीटर हो सकता है यह सिक सेंटिमीटर हो सकता है तीनों अलग-अलग ठीक है अब भईये ये बताओ विसंबाहु तिर्भुज को इंगलिस में का बोलते हैं विसंबाहु को इंगलिस में का बोलते हैं कि यह सम्दूई बाहु क्या है सम्दूई बाहु तिर्भुज मैंने बताया था ना कि भूजाओं के आधार पर तिर्भुज तीन प्रकार के होते हैं इसकेल एंट्राइंगल बहुत अच्छे आसी ताजी बेरी गुड इसको क्या बोलते हैं विसम बाहु को स्केल एंट्राइंगल बोलते हैं इंगलिस में अगरा उगरा आप लिख लिजिएगा इतना आप समझदार हैं इसे तो सब हिंदी मीडियम वाले हैं इन्हें सब मालूम है कि पेपर इंगलिस में नहीं आएगा लेकिन बता इसलिए रहे हैं कि क्योंकि कुछ लोग इसमें अलग भासा वाले भी हैं कि अब होता भाईया जो अभी मैं बनाया था एक ऐसा तिर्भुच जिसकी दो भुजाएं आपस में बराबर होती है यह होती है तूसाइड आपस में एक्वल होती है और तीफरी अलग होती है समझ में आना भाई साब चलो इस के लेंट रिंगल के बाद में आप पढ़ेंगे सम्दुबाह वाला यह ऐसे हैं इसकी अगर यह साइड छे सेंटीमीटर है यह भी छे सेंटीमीटर है यह चार सेंटीमीटर है मतलब उससे अलग होगी बस हाड मोटिबैसन बहुत बहुत धन्यवाद आपको आप खुदी मोटिबैसन भदना सिंग ठीक है हाँ तो भाई यह भी बता दो संदूइ बाहु तिर्भूज संदूइ बाहु तिर्भूज को इंग्लिस में क्या बोलेंगे जैसे संबाहु को awkward triangle बोलते हैं संबाहु पता है कामेडी मोजवाले इसे क्या बोलते हैं इसकी बड़ी खतरनाख है हमारा मुह उतना साइड को गूम नहीं पाता है इतना साइड इंगलिस बोलने में लगता है चलो ठीक है तो यह हो गए आपका तिर्भूज के परकार पुजाओं के आधार पर यहनि बेस्डान साइड साइड के एकॉर्डिंग ट्रेंगल के थिरी टाइप होते हैं कौन-कौन से इक्वाल्ट्रल, स्केलन, एंड आइसोसलर्स ठीक है तिलपा कैसरवानी जी बिल्कुल बहुत अच्छे अब अगला हेड्लाइन लिखिए एक इवाद में बी नंबर कोणों के आधार पर तिर्भूज के परकार देखिए जो पढ़ा रहे हैं न ऐसे ही इतना ही सम आपके सिलेबस में है सिर्भ इतना ही है जो चात्र बीटीसी यानि डीलेड का एक्जाम देने वाले हैं वाद समस्टर है उनको सिर्भ इतना ही पढ़ना है इसके ज्यादा पढ़ लेंगे तो अपचनी होगी आधा करेगा लेकिन मत पढ़ना भालतु का चलो कोणों के आधार पर तिर्भुज के परकार कोणों के आधार पर तिर्भुज के परकार कैसे आप अलग-अलग करेंगे बताईए कोई बताये निमन जिब्यातिवारी माहिरा पंडित अन्नु कोण अधिक कोण जिवन कोण अच्छा चलिए कि आगे बढ़ें कि ठीक है कि मैं इसको मिटा लेता हूं कि एक मिनिट कि थोड़ा सा रुकना तो इसमें लिख लीजी आप लोग कि एटार पर्टिरभूच univers साथ बरकार होते हैं और आधार पर्तिरभूच तीन प्रकार है दो कोणों के आधार पर्तिरभूच तीन प्रकार के होते हैं कि क्वाषोरस पहनी सेद्ध़ काैख BT कोण और Вы कर चीगों में कौन होता है पंगों ना कन कोड़ेश्चर के और थिरभुज 3 परकार के होते हैं कर नंबर स्संसक्रें तिर भुज त Item लिक्ठना पडेगा क्या कि लिखना पडेगा क्या करा लिख दे रहे हैं भाईया का करें मजबूरी है समकॉंड तिर्भूज आपको सिर्फ समझना है बस समझना है समकॉंड तिर्भूज यानि जिस तिर्भूज का कोई अंताकॉंड नभ्यंस का होगा वो क्या कहलाएगा समकॉंड तिर्भूज याद रहे किसी भी समकॉंड तिर्भूज में सिर्फ एककॉंड नभ्यंस का होता है किसी भी तिर्भूज का एककॉंड नभ्यंस हो सकता है एक से अधिक नहीं हो सकता है अगर एक से अधिक हो गया तो क्या होगा कोई बताएगा कि यादनी यादो रोसनी सुप्रिया अफनेहा दिब्या सिल्पा लड़कियां ही पढ़ती है का लड़के लोग पढ़ लीके पास हो गए पहले ही का कि लग तो रहा है साइकड़ों में से सब 50 परसंट गल सी वाइज तो सब गयाव है कि अब कोंड तिर्भूज देखिए हरीजन बताता हूं दो कोंड नबबे इसलिए नहीं हो सकते हैं जैसे एक मियान में दो तलवार नहीं रह सकती हमज़े हो कि कुछ जादा नहीं बोलेंगे नहीं आप लोग कुछ अलग है मतलब निकाल लेते हैं एक्चुली तिर्भूज के तीनों जो कोंड होते हैं उनका योगफ़ल 18 io कविक देघर कुंड हो जाएंगे तीफ़रा कहा जाएगा जी जाएगा ज्यांधा किसभी किसी भी तिर्भूज में ल collective ना बगए तो पहले वाले का चीत्रा पैसे बना सकते हैं ऐवसे नब हो और परिबासा लिख लिज testim फिर से सम् güç की परिबासा क्या होती हैं वह सॉमकूर्ण तिरभूज का हो ठीक है अई देखो बहुत ज्यादा कमेंट टेकर चीज कापी पड़ा करो इन्हें बलक करिए पांच मिनट के लिए बहुत ज्यादा परसान कापी पेश्ट वालों को बलग करिए नंबर चल रहा है आप उस पर कांटेक्ट करिए इंक्वारी के लिए यहां पर डंडा ना करिए यहां पर डंडा करो बई अगला क्या है अधिक कोण कोण के बाद एक और भी आता है अधिक कोण जैसे अधिक कोण पढ़े हैं वैसे अधिक कोण सिर्भूज भी है इसे थोड़ा सुन्दर सा बना लीजिए क्योंकि सुन्दर लोगों की बाती अलग होती है चलिए फिर भी नहीं बना है भी बन जायर क्या होता है अधिक कोण तिर्भूज के बारे में अगर हम बात करें तो जैसे अभी अभी हमने आपको सिर्फ अधिक कोण पढ़ाया था अधिक कोण पढ़ाया था उसमें क्या बताया था कि वो जो इन्टीवन से लेकर 179 के बीच होता है ये नि 1.79 तक होता है वो क्या होता अधिक कोण होता है होता है लेकिन क्या इसमें भी ऐसा ही होगा क्या नहीं इसमें अशा होता है कि जिस तिर्भूज का कोई एक अंता कोण नबब्बे से बढ़ा हो मतलब इसमें तीन कोंड होते हैं ना थिर बुझ में तो इसमें से कोई एक कौंड 90 से बढ़ा होना चाहिए जैसे होता नहीं कुर्सी पे आप लोग बैठे है न एक चेयर होती नर्मल वाली था फाइबर सीधे सब्दों में बात करें नसी अहां समझ में आया यह लाइन एक दम सीधी ये लिंख में यह देत्ड सीधी नहीं है यह इसे ठोड़ा करिछी यह यह यरुनी यह नबबे से अधिक है यह क्या 90 से अधिक है लेकिन इसमें थोड़ा बहुत कम अंतर जनाई पढ़ रहा होगा आप लोगों को रुख जाओ थोड़ा से बताता हूं एक मिनट कोई भी एक कॉंड तीनों में से 90 से अधिक होना चाहिए तब वो अधिक कॉंड तिर्भूज का लाएगा यह लो अब दिखा अब यह पैर फैला के लेट गए सीधा अर्चना देवी आया कुछ समझ में अच्छा किसी के दिमाग में रच्ची भी ना गुसा बताओ कोई ऐसा है कि जिनको कुछ ना समाज में आया हो एकदम काला अच्छर 22 बराबर कोई है इसा ऐसी महान आत्मा है कोई यहां पर नहीं न मुझे उमीद है कि हर कोई समझ गया होगा समकोंज तिर्भुज वह होता है कि उसमें तिरों के तीनों कोडों में से कोई भी एक कॉढ़ नबबया नजये कोई भी एक एंगल नबबबया होना चाहिए वह समकोंज कालाता है इसमें वहां परना रखना है कि सबस्क्राइब बैक नहीं हो सकता है जैसे हिंदु धरम में एक हजबेंड दुवाइफ नहीं रख सकता है लग नियम से बाकी तो लोग रखते वालग बात इसके बारे में बात नहीं करेंगे इसमें वही नियम है क्योंकि अगर दो कॉन नपवे हो जाएंगे तो तिर्बूज का नियम खराब हुजाएंगे इसलिए सम्कॉन तिर्बूज में एक सिओंधी कॉन नपवे एक जमपल याद रखोगे तो भूलेगा नहीं जी अप रख सकते हो बिलकुल इसके बारे में बात ना करो यह था बड़ी खतरनाक चीजी हैं इसमें कुछ लोग बन जाते हैं कुछ लोग बिगड़ जाते हैं जो लोग जी अब BF के बारे में बात कर रहे न तेरे से लोग ब पढ़ें नेक्स्ट अधिक कोण के बाद नियून कोण तिर भूज यह क्या होता है यह चुटकव है खोटे सा रहें यह पताए जल्दी से नियून कोण क्या होता है नहीं कानी यह नहीं बताना है पता यह जल्दी करिए नियून कोण में कैसे इनके तीनों कोण 90 से कम होंगे न कोई कह रहा है कि दिल टूटा है कहानी बताईए अपना दुख दर्द किसी को नहीं बताना चाहिए लोग मजा लेते हैं ना नहीं अपने तक ही रखे रहो नहीं वह मेरी बात नहीं है यह लोग मतलब बोलो थोड़ा सा समझ लेते हैं डेर सारा वह हमारे एक मित्र की कहानी थी जो मैं बताने वाला था लेकिन मुझे पता था कि आप लोग हमारें खोपड़ी फोड़ेंगे इसलिए नहीं बताने वाला मैं पताए निवन कोड क्या कैसे करें फटा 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 आप लोग त्राई करते रहें हम ईस्ट्र वूच के तीनों अंता कोड़ करमसा निवन कोंड हो मतलब इनके जो तीनों कॉड़ है ना वह सब 90 से कम होने चाहिए इस अब ही क्या होने चाहिए नबे से कम होने चाहिए देखो पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है 100 बच्चों में से सब चाहते हैं कि इनको लब इस्टोरी बतादो डिल टूटने वाली कई से टूटा था कितना टूटा था टूटने के बाद लटका था गिर गया था वास्तों में अगर आप लोग साइंस ठाल पढें को दिल कभी तूटता नहीं जिसका दिल तूटता वह दिल कभी चला जाता है तब सब हर्मोंस का खेल होता हैох नो धाए कभी कम यह होता है मुक्त करूप सरकों में करना GitHub तूटा है वास्तों में भगवान ना करें कभी तूटे तो तूट जायेगा ना तो फिर बच होगी नहीं कुछ लोग तो इतने बड़े सातिर होते हैं कहते हैं एक दिल तोड़ा था दूसर का फिर तोड़ दिया तुम्हारा दिल है कि कुछ और है जो बार-बार तूट रहा है तो यह हो गया निवन कोड इसमें के तीनों कोड नब्बे से कम होंगे क्या होंगे तीनों नब्बे से कम होंगे हां सुनाएंगे लगा के सुनना बड़ी खतरनाक कहानी है आपी कुछ सिखाने और सीखने वाली है संडे को सुनाएंगे फिर संडे को ठीक है संडे को सुन ना भी फिलाल बताएंगे चलिए यह मान लिजिए 30 का है यह 60 का है यह 85 का है तीनो 90 से कम होना चाहिए कि यह हो गया ना इसको लिख लिजिए तो यह आपने पढ़ लिया क्या है खेल खेल में आपने पढ़ लिया तिरबुच क्या होता है तीन भुजाओं से गिरी बंद आकृती को तिरबुच कहते हैं तीन भुजाओं से गिरी फिगर को ट्राइंगल कहते हैं तिरबुच मुखिता बात करें तो दो केटेगरी में बांटे जा सकते हैं पहला कोणों के आधार पर और भुजाओं के आधार पर ठीक है कोणों के आधार पर तिर्बुज तिन परकार के होते हैं सम कोण, निवन कोण, अधिक कोण राइट अंगल टैनंगल एक्वेट अंगल ट्राइंगल और अंप्टुस एंगल ट्राइंगल खुजाओं के आधार पर भी तीरभूझ तीन परकारिके ओते हैं स्य चरवणैब को कुछ लोग तो बिहोस हो रहें कि सिरियल बदल दिए आसे बार तो आप पहले संभाव बताये थे पिर संभाव बताये थे इनमें सीरियल उरेल से कोनो मतलब नहीं है आपको तीनों टाइप का लिखना है बस समझ रहो ना आपको बताना है कि इतने भाई हो आप तुई तीन चार पांच आट दस बारा जितने भी आपको सब का नाम बता देना जरूरी थोड़ी सीरियल से बता इसमें कोई है जो 10-20 भाई है इकठ है नहीं है हमारे गाउं में नहीं हमारे ग्राम सभा में एक लोग है वो सातरा भाई कि इतने 17 17 अब कुछ लोग सोच रहे होंगे तब तो सब पंचर बना रहे होंगे नहीं एक से कोई डाक्टर है कोई इंजीनियर है कोई Master है कोई मतलब काफी अच्छी अच्छी मतलब पोश्ट पर हैं और कापा मतलब करक्षी हैं ऐसे समझ रहे हैं यह डिपेंड करता है आ तो यह गार्जियन पेईपेंड करता है तो यह सब ख़तम होगा टौपिक कि इतना ही तो था ना है मैं घंडी लग रहिये इसे क्या लग रही मैं सरण मोरम नहीं लगती है मैं लग रही तो पाईने जिनको तकलीफ हो रही हो निकाल क्या जाथ है कि यह तर्बूज का हो गया खत ुन इसके बाद पर लोग लीजिए इसके बाद हम सब्it हो फर्बूज के छेत्रफल का सुत्र ूपरं लिखे तिर्बूज के सेत्रफल का सूत्र पटापट लिखिए जल्दी से इनका काम लगेगा अभी हम कोईश्चन करवाएंगे तो भाई इमानदारी से पढ़ रहे हो तो लिख लो लिखिए अजब समकोंड तिर्भुज हो पहला जब तिर्भुज समकोंड हो जब समकोंड हो तो अलग होगा अब लिखिए अच्छेत्रफल बराबर आदि एरिया इक्वल हाफ इस इंटू पर्पेंडिकुलर इसे हम ऐसे कह सकते हैं आधार तू क्या होता भई लंब की भुजा मतलब लंब यह है समकोंड तिर्भुज अगर दिया है तो उसका च्छेत्रफल निकालने का फार्मूला अगे बढ़ें आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं क्या चाहिए बताईए पाने वानी पिलाया जाए अब तभी फटा-फट क्लास को लाइक करें और जितने भी नए साथ ही है वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इसकी बैटरी लोग हो गई यह टिन टिन कर रहा है मैं बैटरी चेंज कर लेता हूं अब तक आप लोग फटा-फट लाइक कर दीजिए जल इसकी बैटरी बदल देता हूं नहीं आवाज नहीं आएगी अभी आधा मिनेट भागना नहीं कोई आया मैं आया थोड़ा सा रुक जाना अभी चल रहा है यह रुग जा तो थोड़ा सा रुक जाईए मैं बैटरी चेंज कर देता हूं और लिखे दूसरा तिर्भूज का खेतरफल जब तिर्भूज की तीन भूजाएं दी गई हो क्या कौन बोल रहा है समझ मैंने यह रहा मतलब हीदी वर्जन क्या हिंदी इसमें क्या इंग्लीज मैं तो दोनों बोल रहा हूं ना इनको हिंदी नहीं समाज में आ रहा हूं उनको कहा तो मैंने लिखिये ना इरिया इक्वल हाफ पेस इंटू परपेंडिकुलर इंग्लीज में ऐसे तो बोलेंगे तूसरा दिखिये जब तिर्भूज की तीन भूजाएं दी हों यह पाहली कंडिशन है जब तिर्भूज की तीन भुजाएं दी हो जब तिर्भुच की तीन भुजाएं दी हो तो इसमें बहुत कुछ भुजाना पड़ता है ठीक है वो क्या करना पड़ता है दिखिए जब तिर्भुच की तीन भुजाएं दी गई हो तब इसमें एक काम करना पड़ता है पता है पहले इसका हम परि परिमाप निकालते हैं और अर्थ परिमाप निकालने के बाद तब ति malt इसका आगे फर्मूला लगाते हैं कि इसे पात बूज की कि भीस हैं यह हम cu कि मान रहे हैं être इंको वाइजट भी मान सकते हो कुछ भी मान सकते हो तिन भूजाएं वार्मूला बनाना इसलिए कुछ डबिस थो एस आप आर्दपारिमाप तू एस है यह यह सब्सक्राइब का होता है यह सब्सक्राइब कि का यह सब्सक्राइब करना आगे कहानी समझते जाना यह हो गया लिखिए एस इक्वल आफ यह क्या है मालूम है आपको यह फार्मूला नहीं है यह अर्दपारिमाप आता है पहले यह पहले अर्दपारिमाप आता है फिर खेत्रफल बराबर सूत्र भी लिख रहा हूं अलग इसको लिख लिजिए फटाफट लिख लिजिए इतना लिखने के बाद में हमारे में जगा नहीं इफलिए बगल में लिख रहा हूँ आपके पास जगा मैदान खाली है नीचे लिख ले न लिखो छेत्रफल बराबर लिखिए छेत्रफल बराबर इसमें लगता है कौन सा वो हिरोईन क्या बोलते हैं उसे फर्मूला हिरोईन फर्मूला पड़े हो कि नहीं हाँ अरे हिरोईन नहीं बोल रहे हैं समझो इसमें ऐसे होता है अंडरूट यस, यस माइनस ए, इंटू, सब इंटू में रहता है ना गुड़ा गुड़ा में, एस माइनस बी और एस माइनस सी, यह सूत्र होता है जब तीन बुजाएं दी गई हो, जहां यस कमान यह होता जो यहां पर मिलता है, यनि पहले अर्धपरिमाप निकालते हैं फिर उसको इस माहिरा पंडित जी, आप क्या करना चाहती हो, पता नहीं, आप चाहती हो कि चाहते हो, मुझे यह भी तो नहीं पता है, लेकिन कमेंट आपका बड़ा धुवधार आ रहा है, फोड़ा सब्र बना के रखिया और लोगों को भी मौका दीजी, लिख लिए, अगले पे चले, अभी हम इने पर परस्न भी करवाएंगे तो फिर ये ने पूछना कि ये सूत्र कहां से आया, पूछना मत, हर मुले इफलिए अभी करवा दे रहे, अभी जब सवाल करवाएंगे तो फिर हम सूत्र नहीं लिखवाएंगे, याद रखना, हंरा उिखवांगे बूरा कर्यों,ि लिए ठया, रखना, मोजगा जब सही एंडिमघे, रखना, झाल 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 इतना देर जब आवाज नहीं आ रही थी तो ये कवनों पृतिया को बुला रहा है कवनों पुजवा बुला रहा है कवनों कुछ दूसरा कमेंट कर रहा है मतलब जो मेन प्रॉब्लम है उससे कोई मतलब नहीं नहीं इनको कोई मतलब नहीं उससे सुप्रिया बोल रही कि हम एक ही जगह खड़ें अच्छा हम एक ही जगह खड़ें आप लोग तो बात करते करते पता नहीं कहां पहुंच गया हो तो फिर भी आज वैसे भी डिश्टर्ब हो गया आप आगे नहीं पढ़ाएंगे आवाज यह अंदर गुस्सा लग रही थी क्योंकि यह कुछ टेक्निकल इसू हो गया था छोड़ दिया था ठीक है यह हो गया हाँ तो पाइथा गौरस पर मिये हम आपको बता रहे थे कि भाया हो एक जो समकोंड तिर्भुज होता है जिस पर नब्बे बनता उसके जश्ट सामने की बुजा करण कहलाती है बाकी बची हुई बुजाएं बदलती रहती है जिस पर कोंड बनता है यानि इसके मार लो यहां एंगल बनाती इसके सामने की बुजा लंब हो जाती है और यह नीचे आधार हो जाती है अगर यह एंगल यहां बनेगा तो यह लंब हो जाएगी यह अधार हो जाएगी यह लंब हो जाएगी बदल जाएगा ठीक है समझ में आया ना तो अगर ऐसी कंडिशन होती है जैसे यहां पर दिया गया है इनके नाम आप कुछ भी लिख सकते हो तो पाइथा गुरत परमिय कहता है कि करण का जो होली स्कॉयर होता है वह अधार का स्कॉय लिखिये लाश्ट है संभाहु तिर्भुज का छेत्रफल अब सुत्र हो गए संभाहु ए बाई रुकजा तू ना बोलब तो अब मार भी खाब संभाहु तिर्भुज का छेत्रफल यह अलग तरह का होता है अंडर वूट तीन बटाट चार और फिर भुजा का स्कॉयर है ठीक है है कि भुजा का वहल उसकॉय parked, यह होता है संभाहु तिर्भुज का छेत्रफल का सूत्र्र अब क्वजा का 9 kriegen mail ना झाय्रक्साइ理 तो साथियों ये इतने आपके छोटे छोटे प्रसनों के लिए फर्मूले हो गए और मुझे लगता है कि इसमें कुश्चन करवाने चाहिए तिर्भुच का छेत्रफल के सूत्र के बाद में इसके कुछ कुछ कुश्चन भी करवाने जरूरी है मुझे लग रहा जी करवा देते हैं लिखिए अगर किसी तिर्भुच की तीन भुजाएं दी गई हैं तो आप लोग क्या उनका छेत्रफल निकाल लेंगे बताईए निकाल लेंगे लिखिए एक तिर्भुच की तीन भुजाएं 13 cm, 14 cm और 15 cm है एक तिर्भुच की तीन भुजाएं 13 cm, 14 cm और 15 cm है तो तिर्भुच का छेत्रफल ग्याद कीजिए क्या करिए तिर्बुच का छेतरपल ग्याद करिए अ कि बताइए देखे बहुंसे सवाल करते हैं कि जब फोन या मैसेज करते हैं तो हम उनका रिपलाई नहीं दे पाते कोई और करता है है ना तो हम आपको बता दें अगर आप लोग रात 11 से 12 बजे की बीच मैसेज करते हैं तो हम उसका रिपलाई एक घंटा करते हैं ठीक है यह चरौनवे पच्पन तिरफट अड़तिस सैटी से संबंधित कोई परकार का अगर आप वाट्सप पे मैसेज करेंगे रात में 11 से 12 बजे के बीच में तो हम उसको रिपलाई करते हैं लेकिन बिनमर निवेदन है कि आप भेज सकते हैं और उसको रिपलाई मिलेगा जल्दी से जल्दी ठीक है कि क्लास खतम होने के बाद में कि क्योंकि मैंने देखा यह प्रावलम बहुत लोगों कि थी आती थी कि हम नहीं रिपलाई करते हैं हां तो कुश्चन कि मैंने यह दिया कुछ इस तरह से यह 13 cm है यह 14 है यह 15 है कि इन का क्या करना है इनका क्या करना यह दूकोर निकालना है अ अनु सुकला का अंसार आग गया बहुत अच्छे अनु Зी बिर्य गोड तो मैं तरीका बता दूँ आप लोगे न हम तरीका बता दू कर लोगे न तो सब से से पहले इसको हमें क्या करना है हमें ये निकालना यस यस इक्वल एक बटा दो कि ए धन बी धन सी अभी अभी जब फार्मूला लिखवाया था तो आपने देखा था ना देखा था ना आप कोई प्रॉब्लम फिर से आ गई क्या नहीं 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 ना सब सही चल रहा है थीक है तो इसमें सारे मान आप लोग रख दीजिए फटा फट एक बटा दो ये तेरा चाउदा और पंद्रा जोड दीजिए सबको सबको आप जोड देंगे तो आप सबको प इसमें ला कितना मिला 21 मिल गया और फिर फिर क्या करेंगे फिर वो फार्मूला लगा देंगे छेत्र फल वाला कौन सा छेत्र फल वाला सुत्र लगा देंगे अंडर रूट यस-a, यस-b और यस-c यस का मान आगया है 21 यह 21 रखोगे इसको मान लो, B इसको मान लो, C उसको मान लो, सारे मान रख कर निकाल लेना 84 आएगा कितना आएगा, 84 आएगा, याद रखिये, अगर हमें छेत्र फल निकालना है तो हम वर1 जरूर लिखेंगे अगर ये सेंटीमीटर में दिया है तो उत्तर वर्ग सेंटीमीटर आएगा अगर मीटर में है तो वर्ग मीटर जो भी रहेगा वर्ग में रहेगा ठीक है समझ में आए ना तो आज की कलास का टाइम ओवर हो रहा है कलास यहीं पर बंद होगी क्लास के बारे में किसी को कुछ जानना है तो बताईए जल्दी से जल्दी कमेंट करिए अगर क्लास के बारे में कुछ जानना है तो बोलिए नीचे स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं उन पर इंक्वारी कर सकते हैं क्लास के बारे में तो रात के दस स्वारी कलास के बाद या नि ग्यारा से बारा बज़े के बीच में अगर आप इस नंबर पर वट्स अप मैसेज करते हैं तो आपको रिपलाई हम खुद देंगे ठीक है कोई दूसरा नहीं देखेगा ठीक है तो आप लोग कलास से संबंदित कोई परकार की जनकारी लेना चाहते हैं तो उस पर पूछ सकते हैं लेकिन थोड़े सब्दों में ऐसा नहीं की लग जाओ भईया आप बारा बज़े चैटिंगे करते रहो तो हमां नहीं कर पाएंग इतना स्वारी ठीक है चलते हैं फिर बहुत बहुत धन्यवाद ये कलास रोज होती है सोमार मंगलवार और बुधवार को राद 10 से 11 बज़े की बीच होती है और बाकी अगले तीन दिन रिविजन होता है बाकी अगले नेक्स तीन दिन क्या होता है रिविजन होता है अरुन यादो जी बहुत बह नाइट चलते हैं फिर बहुत बहुत थैंक्यू आप सभी को दिल से धन्यवाद कल की कलास को आप ज्यादा फिज्यादा सेर करिएगा जिससे कि अधिक स्यादी कंडिडियों जूड़ सकें ठीक है ज्यादा फिज्यादा साथी जूड़ेंगे साथियों एक छोटा सा मुझे सवाल बताईए वो ये है कि 95 डिगरी का जो कोण है ये अधिक कोण है कि निवन कोण है जल्दी से सभी साथी कमेंट करेंगे फटा फट मैं सबका कमेंट देखूंगा क्योंकि मैं पढ़ा चुका हूं तो रिवीजन जरूरी है थोड़ा बहुत ये 95 डिगरी का जो एंगल है वो किस तरह का एंगल है पताईए कमेंट सबके दिख रहे हैं मुझे कोई दिक्कत नहीं चलो ठीक है कोशिस करना है ये है डी एल एल इडी मैध रण ठीक है आसिता ने जबाब दे दिया है दीपेंद्र जी ने बता दिया समरीन रूची साख्या गौतम पटेल आरती चोधरी उर्वर्सी बर्मा सुप्रिया तिरपाथी प्रीती फीजा खान और इतलेस ठीक है कोशिस करने में क्या जाता है ये अधिक कौन है नब्बे से अधिक है अरे वो तो हमें भी दिख रहा है चस्मा भी लगाएं दूठी ठीक है आगे बढ़ते हैं टॉपिक और मुख्य पॉइंट क्या है कल मैंने फार्मूले लिखवाय थे कल मैंने आपको सुत्र लिखवाय थे कि भाईया बाबू राजा लिख लो इस पे हम लोग कुश्चन करेंगे तो कुछ लोग तो लिखे थे और कुछ लोग लजा रहे थे नह नहीं लिखे थो वो जाने उनका काम कि एक यह तिर्भूज दिया है जो संदुवाहू तिर्भूज है और इसकी दो भूजाएं बराबर हैं आपस में यह पांच सेंटिमीटर है और यह भी क्या है पांच है और यह आठ सेंटिमीटर है रियल में कितना है इससे मतलब नहीं है यह हमारी तरफ से माना गया है ठीक है आप लोग यह बता मुझे कि इस तिर्भूज का अगर हम छेत्रफल निकालेंगे तो कितना आएगा वाट एरिया आप दिस ट्राइंगल और किस तरीके से निकालोगे यह भी बता दो मुझे चलो कोशिस करके देखो एक बार कल मैंने सूत्र बताया था तो कौन सा सूत्र इसमें लगेगा पहले तो आप यह बताओ यहां पर सूत्र कौन सा लगेगा कौसल्लय मौर्या जी गुड इ जानेंगे हाल यहां पर लिखिए आँ माना लिख लिजिए इसको ABC मान लीजिए तीनों भुजाओं को ठीक है क्या मानोगे ABC लिखिए यहां अब बराबर आँ चलो 5 cm बी बराबर भी 5 cm और सी बराबर 8 cm इनके नाम भी हम लिख देते हैं ABC ठीक है डन अब समझना अब इसमरीन बहुत अच्छे बरी गुड तो यह तीन भुजाएं हो गई साथियों इस तरह के कोश्चन में मैंने कहा था कि सबसे पहले आप इनके आर्धपरिमाप निकालेंगे आप आर्धपरिमाप निकाल करके फिर तिर्भूज का जो अर्मों निकालेंगे यास इक्वल हाफ ग्ग ए फ्लस बी क्लसी फाइनल में आ ऐस का मान आया कितनाया नाइं सेंटिमितर अब हम तिर्भूज के छेत्रफल का सूत्र लगाएंगे इधर साइड में देखलो ठीक है तिर्भूज का शेत्रफल यह फर्मूला आप सबको पता है का है अंडर रूट के अंदर में यस इंटू यस माइनस ए यस माइनस बी एस माइनस सी यह क्या है सुत्र है ठीक है माईश्टर किंड जी बताईए ठीक है जल्दी करिए अब इस फार्मूले में कौन कौन है जो मान रख लेगा भई कमेंट मैं सबका देख पा रहा हूँ फोन में कितने लोग हैं जो मान रख लेंगे कितने लोग हैं जो इसके मान रख लेंगे यह फालतू का कमेंट कर रहा है इसे हाइड करो फालतुवालों को बला करो भाई जो पढ़ रहा है सिर्फ उसी को रखो बस चलो तो येस का बैलू कितना है नाइन है तो ये नाइन माइनस एक अमान कितना है बोलो भट से फिजा खान कितना भई एक अमान यहां पर मैंने रखा था पांच है येस माइनस बी बी कमान भी पांच है येस कमान नो है येस की बैलू क्या है नाइन आई है और ये नाइन माइनस एट दिख तो रहा है यहां पर सब्ट्रेक कर लिजिए नाइन इंटु ये फोर हो जाएगा इंटु ये भी क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा इंटु वन हो जाएगा चार चोग सोला सोला नमईया बाइन चोग चाटिस चार चंग चौविस हाथ फिल दो चारती ही बारा तो चाओदा एक्सो चोवालीस आएगा नीचे दिख रहा है ना वन फोर्टीफोर आएगा इसका जब और गमूल करोगे तो प्लस माइनस में बारा आएगा कितना आएगा बारा आएगा यहां पर फाइनल आंसर लिखेंगे तो क्या कि सेंटीमीटर इसको एरिफ लिखेंगे क्योंकि कि कुश्चन में जो इकाई है वो सेंटीमीटर है कि समझ मैं आस अभी को बोलो फट से यास लिख लीजिए यह आपका सवाल था जिसका सलूशन हो चुका है आगे नेक्स्ट कोईश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं जो लोग नहीं लिख पाए वो इसे थोड़ा सा मिटा मुटा के कर लेंगे कुछ अभ्यास प्रसन करवा देते हैं जिससे आप फटा फट जल्दी से जल्दी कोईश्चन कर ले जाईए हैं चलिए अब इसमें भु हम माल लेते हैं कि यह भुजाएं तीन सेंटीमीटर हैं यह भी तीन सेंटीमीटर है और यह आपका पांच सेंटीमीटर है तो अब इसका जो छेत्रफल है वो कितना आएगा बताओ कोशिस करके देखो एक बार कितना आएगा कितना आएगा जल्दी बोलो चलो गौतम रचना समरीन चलिए मैं बताता हूं टेंसन मत लीजिए देखे थोड़ा सा हम वक्त देते हैं कि आप लोग कोशिस कर लीजिए यहीं तो मैं बता रहा हूं इसका भी virtue ही आएगा इसका भी टो रायगाा सर्टकट में करता हूं मैं इसको ज्यादा डिटीउल में करूंगा सबसे पहले हम यहास्का वैलिजिए के येस का वैलू निकालेंगे तो तीन तीन च्छा धन पांच इसको ऐसे जोडेंगे तो येस बराबर जो आएगा च्छे पांच ग्यारा बटाद दो आएगा याद रखना ठीक है अब यहाँ हम सूटर लगाएंगे यहाँ पर याद रखना एक चीज और यह मान लो a इसको b इसको c कुछ भी आप ऐसे मान सकते हो यहां पर मैंने माना है चलो इनको a मान लेते हैं इनको b इनको c clear थोड़ा मैं इसको start cut में कर रहा हूँ क्योंकि पहला question मैं ने detail में किया था under root yes yes का मान 11 बटा 2 आया है yes minus a होता है yes का मान 11 बटा 2 minus a का मान 3 yes minus b होता है और yes minus c clear सभी को समझ में आ रहा है कोई दिक्कत नहीं चलिए इनको हल करते हैं यह हो जायगा आपका 11 बटा 2 इनको आप वन छिपा लिजीए 11 एकम 11 दो त्याइँ 6 फाइनल में हो जायगा 11 minus 6 बटा 2 इनको वन छिपाईए 11 minus 2 त्याइँ 6 बटा 2 ठीक है कोई दिक्कत नहीं इसमें नहीं इन पर भी नीचे वन करिए 11 minus 10 बटा 2 कितना आएगा भाया जो आप लोग कर लिये हो लक्षमी सर्मा कुछ समझ में आ रहा है कि बस आई से हाई बाय हो रहा है अब यह ग्यारा बटा दो इंटू इसमें से घटेगा तो पांच बटा दो आएगा यह भी पांच बटा दो आएगा यह आपका एक बटा दो आएगा इनको आप हल करेंगे फाइनल में कितना आएगा भाया देखो दो दूना चार दूना आट दूना सोला बड़ा जीप टाइप का रहा न यह और यह पचम पचीस ग्यारा से आप इसमें गुड़ा कर लिजिए चादा अलपड़ा होगा था हम कुछ नहीं करेंगे किवल उत्तर लिख देंगे बस पहले तो देखो यह कटेगा क्या कोई इसमें कुछ भी सिंप्लिफाई नहीं होने वाला है जोकि उपर सभी संख्याय अभाज ये दिख रही है और बिसम संख्याय है नीचे भी संख्या अभाज ये ही है लेकिन संख्याय आपस में कट नहीं रही है तो पचम 25 और 11 से गुड़ा कर दीजिए और 11 55 सब का मल्टिपल कर लिजिए पचम 25 तो 11,55 का 5 हांसी लाया 5 12,25,27 बटा सोला यह इसका अंसर लिख सकते हो आप इसके आगे मुझे ने लगता इसमें कुछ होने वाला है हाँ दसमलों में आप निकालोगे करोगे तो कुछ हो सकता है लेकिन इतना ही आप लिख दोगे आंसर ज्यादा लफ़डा नहीं करना है वर्ग सेंटीमीटर देखिए कोईश्चन उलज क्यों गया ऐसा क्यों आ गया पता है क्योंकि ये कोई कोईश्चन था नहीं मैंने इसको बनाया था ये ऐसे कुईश्चन आपके डियलेट की परिक्षा में तो बिल्कुल नहीं आएंगे सिंपल से आते हैं जो हल हो जाते हैं जैसे मैंने पहला किया था हिर्द्यानसी कस्यप सुप्रिया गौतम पटेल कुछ समझ में आए सभी को फट से लिख लीजिए जितने भी हमारे नए साथी जुड़े हैं वो चैनल को तुरन सब्सक्राइब कर लें बिल्कुल देर ना करें आगे बढ़ते हैं चलिए तो इस तरह के जितने भी सवाल हैं आप लोग उन्हें कर ले जाएंगे एक और बताईए इसमें जबाब आएगा एक संबाहु तिरभुज की भूजा चार सेंटीमीटर है सुनना एक संबाहु तिरभुज है अगर उसकी भूजा चार सेंटीमीटर है तो उसका छेतरफल कितना होगा आप लोग मुझे बताओ चलो मैं यहाँ पर फीगर बना देता हूँ क्योंकि कल फार्मूला लिखवाया था तो आज सवाल करने पड़ेंगे सवाल करने पड़ेंगे यह संबाहु है कह रहा है संबाहु का मतलब साभी बुजाएं बराबर है चार सेंटीमीटर है पताइए यह सभी फोर सेंटीमीटर है बताओ भाई साब कितना हैगा जड़ा कोशिस कर लो एक बार चलो कितना हैगा फोर इन्टू अंडरूर तीन संबरीन नौमनी इनका नाम है बड़ाजी टाइब का मैं पड़ नहीं पा रहा हूं ठीक है जो भी है अच्छा है इतमासा हो रहा है इनका नाम भी अन्नोन है कह रहे हैं यह क्या है सर जानवार दिखने था तुम्हें ठीक है आप लोग इसको कर लीजिएगा कल मैंने फार्मूला भी लिख्वाया था संबाहु तिर्भूच का कल मैंने फार्मूला भी लिख्वाया था संबाहु तिर्भूच का लिख्वाया था ना एक छोटा सा सूत्र लिख्वाया था क्या था वो रूट तीन अपांच चार भुजा का स्कॉयर सम बाहु तिरभुच का छेदरफल बराबर रूट तीन बटा चार और भुजा का स्कॉयर ये लिखवाया था भुजाएं इसमें सब बराबर होती है तो ये इतना हो जायागा इंटू स्कॉयर का मतलब दो बार गुड़ा एक थी चार कट गया तो कितना आया फोर इंटू अंडर रूट तीन फोर इंटू रूट तीन आंसर हो गया बस फाइनल डन खतम समझ में आया सभी को उरवर्सी जी आया समझ में महेंद्र आया समझ में सल्मान खान अब पढ़ने लगेंगा थीक है तो आप लोग इस तरह के प्रसंद को कर ले जाएंगे आगे यह तिर्भूच चैप्टर था मतलब टॉपिक था तिर्भूच हम खतम कर देते हैं कोईश्चन तो करेंगे तो बहुत सारा है तिर्भूच खतम करते हैं चलो अब नेक्स्ट आयत आथा है क्या आयत कंसेप्ट आफ रेक्टेंगल क्या आयत यानि रेक्टेंगल कौन से जौनवर का नाम है कौन कौन देखा है देखे हो करने भई आईए बताता हूँ देखा है देखने को तो बहुत कुछ देखा है लेकिन अब मत देखो अब इधर है देखो बस चलो यह क्या है रेक्टेंगल डिफीज रेक्टेंगल मिन्स आयत इसको लगाने मुझे दिखने रहा है फेंग कि तुम तब भी नहीं सही है क्योंकि आगे चमक रहा है लाइट बहुत ज़्यादा है लाइट इसलिए जिससे थो देखा आदो लोगों को मजा आरहे है मतलब गलत ही सोच लेते हो है रेक्टेंगल इंकी कुछ खासियत थैंग वांदे था मारी भी कुछ खासियत मतलब आप समझß रहा है आपको तो सामने हैं मैं इस दिख रहे हैं बहुत अच्छे हैं पढ़ाते हैं सीध्या बग रहा हैं कि हकल उसको हमारे दोस्तों लोग जानते हैं जो हमारे अगलब गल उसको आपनी जानते हो है ये यह हैं यह मारे प्रपर्टि ए गुण है जिसे कहते हैं आउगुन बच्पन में सुना होगा दादी लोग बोलती थी लड़कवा फलनवा बड़ा अउगुनी है अउगुनी का मतलब मतलब गलत प्रकार के गुण कि वैसे क्या करना है कि देखो पढ़ाएं क्या वो अमबानी का सत्यनास मेरा नेट वर्क नहीं चल रहे हैं अब भाई अम्बानी का सत्यनास होगा तो नेट वर्क तुमारा और खरा हो जाएगा हाँ तो rectangle में क्या है इसके property के बारे में हम लोगों को पढ़ना है देखिए इसके कुछ गुण प्रगुण होते हैं जैसे मैंने अपना बताया जाता तो नहीं बता लेकिन आप समझ गए होंगे वैसे इसके गुण क्या है सबसे पहला गुण यह है कि इसकी सम्मुक बुजाएं आपस में बराबर होती है इसकी सम्मुक बुजाएं आपस में बराबर होती है ठीक है दूसरा गुण क्या है दूसरा गुण है कि इसके परत एक एंगल चार एंगल इसमें हैं कितने कितने के होते हैं नब्बे नब्बे के होते हैं ठीक है कि इसके और भी कोई गुण परगुण है का भाई कि इसको जो बिकर्ण है ना वो दोनों जो बिकर्ण है वो आपस में लंबाई में बराबर होते हैं और बराबर बराबर सम्दुभाजित भी करते हैं अगर उन्हें खीचा जाये तो यह भी तो इसका एक पार्ट है न असनेहा तिवारी हाँ बहुत अच्छे ठीक है बेरी गुड बिने चलिए तो यह तो इनके गुड हो गए जो मैं लिखवाया तो नहीं लेकिन अब कुछ चीज णगल बोलते हैं एए फार एलिफंस रेक्टैंगल लिखिये वह चतुर्भुज जिसकी समंक भुजै बरर और प्रेज बैर होती है तथा जिसका परते को नब बयंस का होता है तथा जिसका परते कौन नब्यांस का होता है आयत कहलाता है हो गया? भई कौन है ये सुल्टानपूर से हैं? मतलब मुझे जानता भी ये का? हाँ हैं बहुत से ऐसे लोग जिनने मैं नहीं जानता हूं मुझे जानते हैं अच्छी बात है चलिए ये समझ में आया आयत कहलाता है अब इसके कुछ फार्मूले हम लिखवाएंगे छुटके छुटके से हां जैसे पेरिमीटर और एरिया ठीक है? तो पहला लिखिए आयत का परिमाप पहला क्या है इसमें? परिमाप तो इनके फार्मूले तो बाद में लिखना पहले तो ये समझो अब ये पेरिमीटर है क्या? परिमीटर है क्या? इसे इंगलिस में सायद परिमीटर ही बोलते हैं परिमाप चारो भुजाओं के जोड को परिमाप कहते हैं याद रखना बाकी कोई तुम्हें सुत्र याद है या नहीं याद है ठीक है? किसी भी तिरभूज या चतुरभूज में आप ऐसे समझ लो कि चारो भुजाओं के जोड को परिमाप कहते हैं किसी बंद आकृती की चारो बुजाओं के जोड़ को परिमाप कहा जाता है यानि अगर हमें इसका रेक्टेंगल निकालना है तिसकी साइड जो भी दी गई होगी सब को जोड़ लीजिए वो क्या होगा परिमाप हो जाएगा क्या हो जाएगा परिमाप यानि हम कह सकते हैं मोटा मोटा इसका जो सूत्र होता है वो कुछ ऐसा होता है यह लाफार लंबाई लंबाई धन लंबाई धन चौड़ाई और धन चौड़ाई इसका मतलब लंबाई और चौड़ाई है कुछ और मत समझेना ठीक है चलो यह सूत्र है आप कहोगे यह कौन सा सूत्र है कतना खतरनाक देखिए इसमें लंबाई दो बार है मैं फार्मूला बना के दिखा रहा हूं रटना नहीं है तो लंबाई लंबाई जोडेंगे तो टू इंटू लंबाई हो जाएगा भाईया यह जूड गया और धन टू चौड़ाई बचेगा इसलिए हम कहते हैं कि जो आयत का परिमाप होता है वह टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई होता है समझ में आए ना परस पर ठीक है ओके क्लियर आगे बढ़ें अब क्या है अब परिमाप समझेंगे सभी किसी को कोई दिक्कत नहीं नहीं अब अगला इसका जो सूत्र है वो है चेत्रफल आयत का चेत्रफल पहले तो यह समझ लीजिए वाटीज एरिया एरिया क्या होता है किसी भी बंद आकरती द्वारा घेरे गए समपूल चेत्र को उस आकरती का चेत्रफल कहते हैं समझ रहा हो ना यानी इस फिगर में जितना ये जगा घेर रखा है वही इसका एरिया है जैसे आपने सुना होगा जैसे आपका कमरा जहां आप लोग पढ़ रहे हैं पाँ सब लोग जहां पढ़ रहे हैं कम्रे में पक्ढ़ रहे ना अपने पढ़ने वाले सूने वाले ना कुई बाथ-्रूम होगा इसा कॉय बोल चु darty कभी सिएशन पढ़ने वाले काहीं भी पढ़ सकते हैं चलिए सुनिए पर ना जो आ बैदेखना ही रहें किसी को यह सु दिवाल होंगी न तो जो कमरे में जगा है वही क्या है उस कमरे का छेतरफल है तो किसी का प्लाट लोग लेते हैं जमीन लेते हैं तो क्या कहते हैं कि इतना वर्ग मीटर है इतना वर्ग स्कॉयर है कि सुने हो न तो वह क्या होता उस प्लाट का छेतरफल होता है कि समझ में है न क्या होता है प्लाट का छेतरफल होता है तो आप समझ गये मेरी बात क्या कहना चाहता हूं किसी भी आकरती द्वारा घेरे गए संपुल छेत्र को उसका क्या कहते हैं कि छेतरफल कहते हैं इसका इसका शित्रफल हो जाएगा लंबाई गुड़े चोड़ाई समझ में आया हो गया एक और लिख लीजिए बिकर्ड अगर आयत का बिकर्ड निकालना है लंबाई चोड़ाई दी गई है तो दोनों का स्कॉयर करके जोड़के वर्गमूल निकाल देंगे बस लिख लीजिए लंबाई का स्कॉयर धन चोड़ाई का स्कॉयर दोनों का वर्गमूल कर देंगे बस क्लियर बिकर्ड मतलब डाइगोनल बिकर्ड को इंगलिस में डाइगोनल बोला जाता है ठीक है और जो कुब बातचीत कर रहा है ना इनको भाई हटाओ फटप इनको पढ़ाई करें निवेदन है आप लोगों से पढ़ाई करें क्योंकि उम्र जो है न यह वस्ता ज्यादा ओचुकी है पढ़ाई लिखाई को अब बच्चे नहीं आप लोग कुछ दिन बाद बच्चेवाले होने वाले हैं तो पढ़ाई कर लीजिए है आप सुदर जाई हम कि देख रहे हैं यह क्या है कि मज़ा रही न कि यह वर्ग जिसे बोलते हैं स्कॉयर कि यह क्या है स्कॉयर इसका जो फर्मूला है बिल्कुल इससे मिलता जुलता एकदम सेम टू सेम है क्योंकि परिभासा तो वही होती है इसमें कुछ अलग तो होता नहीं है तो एकदम वहीं से होता है कैसे देखो भईया परिमाप मैंने कहा था कि चारो भुजाओं के जोड़ को परिमाप बोलते हैं चारो भुजाओं के जोड़ को परिमाप बोलते हैं क्या कुछ ज़्यादाते तो नहीं चिल ला रहा हूं स्मझ में आया ना को चलो कि अगला है इसमें छेत्रफल देखे सूत्र आपको याद एकान नहीं करना है याद तुम्हें उसी को करना जिसको याद कर रहे हो बड़ाई बड़ाई वाला चीज याद नहीं करने हैं कि एक इज और बता दें कभी कभी कुछ लोगों के सवाल आते हैं अगर आप जिन्दगी में किसी को भूलना चाहते हैं या कोई चीज कोई घटना भूलना चाहते हैं तो आप उसे कभी नहीं बोल सकते हैं कि अगर आप भूलना चाहते हैं तो कभी नहीं बूल सकते हैं आप एक काम कर सकते हैं कि अपने आपको आप कुछ इंट्रेस्टेट कार्रों में बिजी रखेंगे तो जरूर भूल जाएंगे क्योंकि जो माइंड है ना वो एक साथ में एक ही तरफ सोच सकता है एक ही तरफ लग सकता है अगर आप सिर्फ बैठे हैं सब कुछ छोड़के कि आज भूल जाएंगे तो आप कभी ने भूल भाएंगे आप किसी काम में बिजी हो जाएंगे जिसमें आप कर सकते हैं अच्छे तरीके से फिर देखिए सब बूल जाएंगे समझ रहें ना कुद को बिजी रखो तो छेतरफल के बारे में बात करें मैंने कहा कि किसी भी बंद आकरती द्वारा गेरे गए संपूर छेतर को उस आकरती का छेतरफल कहते हैं तो इसमें जितना ये इस पेस है यही क्या इसका एरिया है इसमें मैंने लंबाई चोड़ाई का गुड़ा किया था छेतरफल आया लंबाई चौड़ाई का गुड़ा करेंगे कि आएगा छीतर फल आएगा तो भईया घ्लम्भाई चौड़ाई इसमें सब बराबर है तो इसलिए हम कह सकते है बूजा कई सकायर हो जाएगा हॉ क्युं नहीं नहीं बूजा गुड़ए बूजा का स्कायर हो गया खतरनाक धोखा खाते हैं तो दारू सरा पीने लगते हैं लेकिन आप ये सोचो कि अगर कोई आपका होता तो पहली बात तो वो जाता ही नहीं या फिर आपको धोखा देता ही नहीं और दूसरी बात अगर वो आपका था ही नहीं तो फिर गम किस बात का समझ रहे हो कि नहीं तो किसी से उमीदें कम करो उमीदें हमेशा दुख देती हैं उमीदें खुद से करो दूसरे से नहीं अब तुम चाहो कि अगला जब हम बोलेंगे तभी खाना खाएगा जब बोलेंगे तभी बात्रूम जाएगा जब बोलेंगे तब ही नहाएगा, तो वो कहां इतना कर पाएगा, मतलब वगेरा वगेरा, समझ रहे हो न, ये चीज, भाई बीना यादों को थोड़ा देर के लिए आप रोंक दीजिए, क्योंकि बीना यादों काफी परिसान कर दिये हैं, उर्वरसी जी बोल रहीं कि बहुत experience है, भाई, देखो, मतलब क्या जमाना आ गया है, क्या जमाना आ गया मतलब, अगर आप किसी की story या कुछ चीजें बताईए, तो लोग उसमें अनुभाव खोजने लगते हैं, हम सही बात है, चलो, कुछ भी मान लो, तो ये छेतरफल का हो गया, इसमें एक और क्या था भाई, और तो कुछ नहीं था, जाने दो अटाओ, आप चलिए, आगे क्या करना है, इसको आप लिख लीजिए, जिनको लिखना है, मैं मिटा रहा हूँ, ये सब कितना मज़ा ले रहे हैं, ये एक बिने नाम का आ गया, इसमें खेला बनके, कोनों कह रहा है, मार भी नहीं आगा मार, कोनों कह रहा है, गाली दे, गाली दे, भाई ऐसा ना, करो पढ़ लिख लो, आप लोग, आफ लाइन में अगर रहते तो क्या होता, आफ लाइन में इसलिए मैंने आफ लाइन बंद कर दिया, इसी लफड़ा क्यों हो जाता, रोज लड़की लड़का लफड़ा होता रहता है, तो क्या करेंगे, मास्टर पढ़ाएंगे कि लड़की लड़का लफड़ा पकड़े संत करेंगें यह योगयंजी हखो है चलिए कउमेंट अब कम देखेंगे अब हम बात करते हैं कुछ और आगे हेडिंग डालिEZे कि आयत कि आयत की बीसेश्ता है अर लिखिए आयत की बिसेश्ता है कि आयत की विशेष्था हैं कि एडिंग डालिए आयत की विशेष्था हैं बही कमेडी मौज आये हैं कि नहीं आज यह खतरनाक आदमी का नाम है जो कमेडी मौज मैं बोलता हूं रोज रोज आप सुनते होंगे आये हैं तो बोलिए एक बार कि हां हम है लिख रहें आयत की विसेश्फता है नमबर एक नमबर एक लिखिये आयत का परते कोर्ण समक्ोर्ण होता है लिख लेजिये जिनको पढ़ना है को परपूर्टी जाफ anx रेक्टेंगल प्रपर्टी जाफ रेक्टेंगल लिखिए आयत का परते कोण समकोण होता है लिख वे रहावाएं कि मैं फालतु वह चिल्ला रहा हूं नहीं बोलेंगे कि दूसरा लिखिए कि आयत के आमने सामने की भुजाएं आपस में बराबर एवं समांतर होती है आयत की सम्मुक भुजाएं आपस में बराबर एवं समांतर होती है तीसरा लिखिए लिख रहे हैं कि दीरे दीरे बोलें पतलो रुक रुक के आयत के आमने सामने के सीरसों को मिलाने वाली रेखाएं बिकर्ड काहलाती है आयत के आमने सामने के सीरसों को मिलाने वाली रेखाएं बिकर्ड काहलाती है एदिभ देखड देखा हो देखा हो यह रेखा है कौन सी यह तोड़ा गरबड बन गयाughter इसीजिजा हो जाले दीन踩री आदा भाई चल में न यह आमने शामने की जो इनरीको इनरी को उनरी को के बोले समय इतले को भीवें अगला आयत के बिकरण चवथा नमबर लिखिए आयत के बिकर्ड बराबर होते हैं एवं एक दूसरे को सम्दुभाजित करते हैं बिकर्ड मतलब डाइगोनल इंगलिस में बोलते हैं आयत के बिकर्ड बराबर होते हैं एवं एक दूसरे को सम्दुभाजित करते हैं देखिए अगर आप BTC वाले स्टूडेंट हैं डीलेड वाले तो आपको सीरियफली पढ़ना चाहिए क्योंकि जिन्दगी के आप ऐसे पढ़ाओ पर चल रहे ना पढ़े लिखेंगे नहीं तो कुछ होने वाला है नहीं यह जो थोड़ा मोड़ा इदर दर का चक्कर कुछ द और एअब हम इस पर कुछ क्सक्टन भी करेंगे क्या करेंगे कुछ क्यूश्चन भी करेंगे उसके पहले बीच में आपको एक बात बता दें आप लोग कोई भी समेश्टर पर्फं दुतीये तरतिये शमेश्टर कंपलीट कॉर्स PBR स्टूडी श्टूड़ी मियं में दढ कि रजना सिंग बोल रही कि पढ़ लो मौका है बागी सब धोखा यह कुछ बोलते हैं तो यह लोग बोलते हैं कि experience है अब अगर यह लोग कुछ बोलें तो इसका मतलब इन लोग को भी experience चलिए फिलहाल जो भी है बाते होती रहेंगी बाते भी जरूरी है क्योंकि अगर बाते नहीं होंगी तो फिर नीद आती है और नीद आता है तो क्या होता आपको पता ही यह X-metre है यह 12-meter है ठीक है अब सुनो अगर इनके नाम हम ऐसे रख दें A B इधरे कि इधरे इधरे देख दो ABCD ठीक है यह बताइए कि अगर इसमें BC 12 cm है मीटर में BC 12 मीटर है तो AD कितना होगा AD कितनी होगी अरे बोलो बक्को कुछ तो बक्को भई अगर CD X मीटर है तो AB कितना होगी भई सिंपल सी बात है बराबर बराबर है शुरू में यही तो चिलाया हूँ सब को जानता है हमें इसका क्या करना है हमें इसका पहले तो छेतरफल निकालना है का निकालना भई साहब छ relying निकालना एरिय विन हैं कि लेकिन इसमें कुछ दिया भी है क्या दिया इसका चिहतर दिया है 240 मेड़ के तो इसकी लंबाई बताओ कितना आएग़ कि क्या आप लोग कर लेंगे है नंग बता dining लन्बाइम कितना है कियसे निकालेंगे चैने मिशनने ayat-4 कि आयत च्छेत्रफल बराबर होता है का होता है psyche आयत चैनल बराबर होता है लन्बाई गुडे च Cinnamon क्यों है यही mêmes तो होता है कुछ यह होता है न और चुकि इसमें छेत्रफल दिया है तो छेत्रफल हम 240 रख देंगे यह हो जाएगा 240 बराबर लंबाई यानि एक्स चोड़ाई यानि 12 तो यह 240 बटा 12 बराबर यक्स 12 से काट दो यानि 20 बराबर यक्स कहने का मतलब 20 मीटर कितना आ गया 20 मीटर सबसे पहला जबाब कौन दिया है इतने खतरनाक लोग हैं इनका नाम है उरुबरसी वर्मा उरुबरसी वर्मा का सबसे पहला जबाब था गौतम पटेल का दूफरे नंबर पर था और तीफरे पर कोनों था प्रियंका सिंग बहुत अच्छे ठीक है चलि अगर यह चेत्रफल आपको कुछ और दिया होता तब का होता हुँँआ अगर यह चेत्रफल साथ सो बीस वर्मीटर होता तब कितना आता अगर यह चेत्रफल साथ सो बीस वर्ग मीटर होता वर्ग मीटर लिख रहाँ तुम्हें दिखाई पड़े या नहीं तब कितना आता इसकी लंबाई विक्रांत अफनेह सिंग बताइए आरती चोधरी बोलिए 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 सबसे पहला और सही जबाब जो दिया है उनका नाम है पुरवर्शी बर्मा अब कुछ लोग बोलेंगे हैं इनई का नाम का है बोलते हो बार बार कुछ बात है का बात इतनी सी है कि इनका जबाब सबसे पहले में दिख रहा है बस और कोई बात ठीक है बहुत अच्छे बरी मुल्टिपल किया था में तो पता साथ आएगा कितना आएगा साथ आएगा ठीक है कोई दिक्कत नहीं है तो इस तरह के कुश्चन आप लोग कर लेंगे यह आयत हम यह क्या है आयत है इसमें ज्यादा कुछ लंबा चौड़ा तो करना है नहीं छोटे-छोटे कुश्चन है छ बड़े-बड़े कुश्चन इसमें हम करवा भी नहीं सकते हैं क्योंकि कुश्चन लिखेंगे टाइम लगेगा बड़े कुश्चन हम एक दिन में करवाएगे कुश्चन करवाएंगे उनको आपको इस्क्रीन पर दिखाएंगे फिर हल करवादेंगे ठीक है हुआ हम एक और बताईए एक आयत का बिकर्ड ग्याद की जिए जिसकी सनलगन भुझाएं 12 फेंटी मीटर और पांच सेंटी मीटर हैं बताइए एक आयत का बिकड़ ग्याद कीजिए जिसकी सनलगन भुजाएं ये बारा मीटर मान लो और ये पांच मीटर है कि इसका ये निकालना है एसी और बीडी ये दोनों निकालना है चलो बताओ कितने लोग कर लेंगे प्रियंका सिंग जी बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत वेलकम लेकिन चैनल सब्सक्राइब करके रखिये जिससे कल भी आप पढ़ पाएं ये कलाफ रेगुलर सब्ता में तीन दिन होती है पीवीर स्टड़ी लहाबाद चैनल पर सोमवार मंगलवार और बुधवा सब्सक्राइब को राद दस बजे से डियलेट का फर्स समेश्टर होता है बाकी अगले तीन दिन आप इसे रिवीजन भी कर सकते हो कि ठीक है 13 सेंटीमेटर आ रहा किसी का कि प्राइकल लीजिए कोई दिक्कत नहीं है सही बात है 13 सेंटीमेटर आएगा क्योंकि मैंने अभी अभी आपको बिकर्ड का सूत्र बताया था कि भाईया बाबू राजा बिकर्ड बराबर यानि डाइगोनल इक्वल ये लेंथ का स्कॉयर प्लस ब्रॉद इंगलिस में का बोलता है ऐसे कुछ ना स्कॉयर वर्गमुल के अंदर लंबाई 12 दी गई है इसका स्कॉयर कर दो चॉड़ाई 5 दी गई है स्कॉयर कर दो भाईया वर्गमुल निकाल दो ये 144 प्लस ये 25 ये कितना हो गया 169 हो गया इसका वर्गमूल करोगे तो 13 आएगा यानि 13 मीटर 13 मीटर समझ में आया ना आया समझ में इस तरह के आप लोग बिकरड़ वाला भी कर ले जाएंगे जितने बड़े बड़े कोईश्चन है मैं एक भी नहीं करवा रहा हूं क्योंकि बड़े बड़े कोईश्चन लिखने पड़ेंगे लिखेंगे तो टाइम बिच जाएगा उनको हम एक दिन में सब करवाएंगे थोड़ा दिल थाम किया ना खाना पीना खाके सतुआ पिसान ल अगर ये तीन सेंटीमीटर है ये पांच सेंटीमीटर है तो ये बताइए इसका छेतरफल कितना होगा जल्दी सभी जब आप दीजिए इसका एरिया कितना होगा जो फिकर दिया गया है फट से बोलिए रात दस बज़े से यूपी डीलेट की बिल्कुल फ्री लाइप क्ला कि इसमें कोई बताया अंसर मैं देख रहा हूं मैंने एक सवाल किया आप लोगों से सबसे पहला जबाप क्रिफना सिंग का आया है और फराना अंसारी सर्वन पिहू पिहू राजवनसी आपकी पिहू मतलब इनका नाम है इस तरह से बाकिया और कुछ मत समझे न चलिए ठीक है आप लोगोंने कोशिस किया अच्छी बात है बहुत अच्छा है कि आप लोग कोशिस कर रहें काफी अच्छी बात है लेकिन आप लोग इस कलास को लाइक भी करें अभी स्टार्टिंग है और दोस्तों में सेर कर दीजिए यह आपसे अनुरोध है हमारा निबेदन ह इसे सोभिकार करिए और सेर कर दीजिए थीक है तो इसका मैंने एरिया पूछा है एरिया इसका सही सही होगा 15 cm का स्कॉयर यह स्कॉयर लगाना नहीं बूलना अ थीक है साथियों अगर मैं इस में परिमा पुछ दूंजिसें इंगलिसमें पेरिमेटर बोलते हैं परी में तो आप बताये इसका पेरिमेटर कितना है गा कुमारी हम अपने टोपिक पर आगे तो बढ़े लेकिन पहले यह सब जरूरी है प्लेलिस्ट में सब है आरेंदर जी सब है सब है सब सब चलो कितना आएगा दिख तो रहा है ना जड़त चसमा निकालना बाबा दिखता है अच्छा यह तो लाइट बहुत ज़्यादा है सामने इसलिए लगाया हूं ठीक है इसका पेरिमीटर देखो सिंपल सी बात है मैंने कहा था कि भाया हो किसी भी आप बंद आकृती का अगर परिमाप निकालना है उसके चारों भुजाओं को जोड़ लेते हैं उसी को परिमाप बोलते हैं तो चारों को जोड़ लो ना तीन तीन छे और यह पांच पांद इसमें सिर्फ सेंटीमीटर लगाओगे ठीक है सिर्फ सेंटीमीटर लगाओगे स्कॉयर नहीं लगाओगे ओके चलिए इसके बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया था आगे बढ़ाते हैं आज का टॉपिक है वर्ग इसे इंगलिस में स्कॉयर बोलते हैं स्कॉयर के बारे कि देखिए यह जो क्लास आपकी चल रही डियलेट की इसमें चैप्टर 11 चल रहा है और चैप्टर 11 में आप पढ़ रहे हैं तिरभूज आयत वर्ग तथा बृत्त की अधारड़ा तो एक-एक के बारे में डीपली पढ़ रहे हैं साथियों वर्ग किसे कहते हैं इनकी पहचान क्या है एक ऐसी बंदाकृती जिसकी चारों बुजाएं बराबर होती हैं फोर साइड का होती हैं आपस में इक्वल होती हैं समान लंबाई की होती हैं इनके परते कौन नब्ययंस के होते हैं और इनके बिकर्ड आपस में इक्वल होते हैं हम बात किसकी कर रहे हैं कुछ लिख नहीं रहा ना पीछे दिख लीजिए भाईया यह बना लीजिए हम इनकी बात कर रहे हैं इनकी चारों साइड आपस में इक्वल होती हैं बात करते हैं इसका एक मुख्य और भी बात है सबसे पहले छेतरफल मिन्स एरिया और एक परिमाप इन दोनों के बारे में हम बात करेंगे क्योंकि यह फार्मूले आपके लिए आगे लाइफ में काम आते हैं परिमीटर इंगलीज मैं ऐसे गोंच पोंच के लिखते हैं जिससे लोगों को स्पेलिंग ना पता चले एक सही लिखाए गलत हुम हुम साथियों मैंने पहले बताया था कि कोई भी चीज मैथमेटिक्स में रट के नहीं चलता है मुझे तो नहीं आया कभी रट के समझना पड आया था कि किसी भी बंद आकरती का छेत्रफल उस आकरती द्वारा घेरे गए संपूर छेत्र को कहा जाता है और इसको प्राप्त करने के लिए दी गई आकरती की लंबाई पकड़तें एक एक चोड़ाई दोनों का गुड़ा कर देते हैं वही उत्तर आ जाता है जैसे आयत में था लंबाई चोड़ाई का गुड़ा करते थे तो आयत का छेत्रफल बराबर लंबाई गुड़ाई बनता था वैसे इसमें भी होगा बड़ा खतनाक गाना बज़रा है भाई वगल में कोई कहना सकेगा जाने दो चलो इधर देखो यह लंबाई चोड़ाई होता है लेकिन आयत में भुजाएं अलग-अलग होती है लंबाई चोड़ाई अलग-अलग होती है वर्ग में क्या है वो सरी हाँ वर्ग में इसमें आपस में बराबर होती बुजाएं इक्वल होती है अगर हम बुजाओं को ए-ए मान ले तो क्या होगा बुजाओं को अगर हम ए-ए मान ले तो ये फाइनल में एक आई स्कॉयर हो जाएंगी क्योंकि लंबाई चोड़ाई दोनों बराबर हैं तो मोटा मोटा हम एक सब्द में कह सकते हैं कि जो वर्ग का छेतरफल होता है वो भुजा का स्कॉयर होता है ठीक है क्या होता है वर्ग का छेतरफल भुजा का स्कॉयर होता है बस यह अंसर है समझ रहना याद नहीं करना है समझना है कोई भी इस तरह से करोगे सब में ऐसे होगा आयात और वर्ग में याद रखो छेतरफल निकालने के लिए लंबाई चोड़ाई का गुड़ा करते हैं जो कि वर्ग में सारी भुजाएं बराबर होती है आपस में इफ लिए वर्ग का स्कॉयर बन जाता है यह होता नहीं बन ज स्टूडेंट है पर्याग राज या दिल्ली मुखरजी नगर में रहके पढ़ाई कर रहा है लेकिन पूलिस वाले आते हैं साम को रोज उसको चाल लाठी मारते हैं तो अगले दिन का करेगा वह आरतील थोड़ी उतार निकले बैठा रहेगा वह भी कुछ करेगा ना तो इ भ Consult करते हैं परिमाप की पेरिमिटर की बात करते हैं एक पेरिमेटर की इसका परिभासा मैंने आपको बताया ठाएफर देफिनिसंन क्या बताया था कि किसी भी बंद आकृती के चारो भुझाओं के जोड को परिमाप कहते हैं Rugур क्या करते है aylimur रहे ज़ों को परिमाप कहत परिमाप बन जाएगा यानि परिमेटर बन जाएगा चारों भुजाओं को जोड़ लेना है करके अगर Евan परिमाप बात करें तो फ्रॉजा को फॉरे होगा य dairy है चार गुड़े भुजा इसे हम कहेसे वर्ग का परिमाब बराबर चार गुड़े भुजा चार गुड़े भुजा कि समझ रहे ना हो गया यह जो मैं अभी एक सिच्वेशन वाली बात बताया है लोग उस तरह से बन जाते हैं एक गोरकपुर के बहुत बड़े डॉन की बात है यह आज के कम से कम से कड़ों साल पहले मैंने बीबीसी पर इस्टोरी देखा था वह बहुत सीधा साधा सज्जन लड़का था लेकिन कुछ लोगों ने उसकी सिस्टर को छेड़ा और उसने क्या किया उसका बदला लेने के लिए उसकी मडर कर लिए जिसने छेड़ा और फिर क्या हुआ वो पूरे देश का सबसे बड़ा मतलब खतरनाक खुखार डाकू बन गया समझे रहे हो ना पहले बहुत सीधा फादा पढ़ाई करता तो ऐसे होता है कभी-कभी ऐसा देश और सिस्टम में गलत कि नीतियां और गलत सासन पर सासन के कारण भी हो जाता है है ना कि समझे रहे हो ना दाउद की बात नहीं कर रहे हैं आप लोग इंटरनेट पर सार्च कर ले ना अभी मुझे नाम याद नहीं आ रहा है प्रकास पांडेया ऐसे कुछ नाम था अजीब टाइप का मतलब नाम सिधा फादाई था इंसान अजीब टाइप का हो गया था बस तो यह आप लोग समझे गए सूत्र समझे गए ना चार गुड़े भूजा माया गोंड यह कलाफ लाइब नहीं रहती है लाइब रहेगी कि का तुमको पकड़ की जगाएगा कि भई यह चलो पढ़ो हां बताओ का करेगा लाइब रहेगी तू इसमें और क्या पढ़ना है जयान दीजिए यह तो हो गया परिमाप और छेतरफल परिभासा आप लोग है ठीक है कुछ कोश्चन कर लीजिए फिर आगे बात करते हैं अगर इस वर्ग की भूजा कि इस वर्ग की भूजा पांच सेंटीमेटर है तो आप लोग फट से जल्दी से बताइए अब चारो तरह तो लिखना जरूरी है नहीं हम इसका चेतरफल कितना आएगा चेतरफल कितना आएगा चेतरफल कितना आएगा जल्दी बोलिये फट से चलो भाई चलो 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 जल्दी चले रह चले रो चले रो एक्टे और बना देता हूं यह छोटका सा ज्यादा स्याही न लगे इसलिए ज्यादा बड़ा नहीं बनाऊंगा है हाकिकत तो एक मुझे ज्यादा अच्छा बनाना नहीं आता है 12 मिटर सबसे पहला अगर कोई जबाब दिया है तो वह है रेखा रेखा के पहले प्रिति क्रेफन ने भी बताया था क्रिफना सिंह रचना माया सिल्पी फिजा खान मांसी प्रियंका बहुत अच्छे बहुत अच्छे बरी गुड तो भाया इसका जो छेतरफल हो का होगा य्जानि बराबर है यöhि वक कई स्क्वायर बैं कहां जा रहा है फोथी वर्ग का स्क्वायर कुजा कई स्कॉायर कुछक तो बूजा के फांच है पचीक को स्टिस हाए मिटहाभ समझयों कि जो लोग सिर्फ 25 लिख रहे हैं का गलत है के वाज है इसका अंसर जो सिर्फ 25 लि कि साधी भी आम गये हो मुह में गोबर लगाया वैसे जही से सो के उठे वैसे चले के कीचल पिचल लगाये तो अंदर वहां हलने नहीं देंगे तुमको कहें गया है भगाव पागल ही पागल समझ रहे हो तो थोड़ा सा कि सिस्टम से करना पड़ता है कि वरड को तोड़ कर समझाए यूपीएश सी अच्छा ठीक है ओके तो यह होगे आप लोग समझ गये अगर इसमें हम लोग को परिमाप निकालने तो कितना आयगा कि पारिमाप निकालना तो कितना आयगा आ जाएगा वो भी सिंपल सी बात है परिमाप यानी पेरीमीटर इसको मैंने बताया था कि चारो बुजाओं के जोड को परिमाप बोलते हैं चारो बुजाओं को जोड लीजिए या फिर एक फार्मूला मने बताया था अभी बना था चार गुड़े भुजा बना था ना देखा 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 इनकां का बताई। जैसे वो बच्पन में कहां नहीं निए तय हो फार वे ना पीछ में कहीं गाए उड़ बिल्ली उड़ तो सब उड़्ादादें अगर контрtext क spoke Must वो इसे यह हैं इनको अभी बताया कि सेंटीमीटर का स्कॉयर लगेगा तो इसमें भी स्कॉयर लगा रहे हैं दन्यों प्रभू कहां उले जाओ इनको जल्दी मतलब पढ़ाओ ले जाके और गलत मत समझे लो चार गुड़े भुजा भुजा पांच है बराबर 20 सेंटीमीटर यहां इसकॉयर नहीं लगाना यहां इसकॉयर नहीं लगाना है देखो पहले मतलब समझे लो अब यह तो हो गई मजाक की बात देखें वहां पर इसकॉयर क्यों लगता है छेतरफल में इसमें क्यों नहीं लगता है समझ लीजिए पहले समझ लीजिए नहीं नहीं यह बड़ी बात है अगर आप परिक्षा में इसमें स्कॉयर लगा दोगे तो टीचर इसका उत्तर गलत काड़ सकता है और अगर छेतरफल में स्कॉयर नहीं लगाओगे तब भी गलत काड़ सकता है तो क काँग यार गूरुजी तो मelles बता है रहें कि स्क्वायर लगावे का है हम लगा देन तब हो गलता है ना लगाएं, तब हो गलता है क्या मतलब गूरुए गडवड़ा है ऐसी बात नहीं है, आप सीख नहीं रहें कि शेत्रफल में क्या होता है साथियों भूजा कई स्कॉयर जैसे होता है न? न ये भूजा का स्कॉयर मतलब भूजा गोड़े भूजा यहनि साइड इंटू साइड तो यह 5 cm गुड़ा पांच 2 cm यह गुड़ा होता है न? तो हमने आपको बेसिक पढ़ाया था कि गुड़ा करने पर घाते चुड़ जाती है बरियेबल्स में होता है ना जब आलजेबरिक एक्सप्रेशन पढ़ाया था बीजगड़ती ये बंजक तो इसमें यह सेंटीमीटर का सेंटीमीटर में भी गुड़ा होता साथ साथ में हां इसके आपके पीछे कोई नहीं है, सेंटीमीटर उठर नहीं है इसमें यह सूत्र का हिस्सा है, समझ रहे हैं यह सूत्र का हिस्सा है, इसमें सेंटीमीटर नहीं है, तो यह बुजा जो है, यहीं सेंटीमीटर में केले है, तो इसले क्या करेंगे, चार पंचे बीस हो जाएगा लेकिन सेंटीमीटर ही रहेगा स्क्वायर नहीं लगेगा क्योंकि इसके साथ सेंटीमीटर नहीं लगा है सिर्फ इसी में सेंटीमीटर है बस यह चीज आपको समझ के चलना है ऐसा नहीं किया इसे जो कोई बोल दिया वही सही है ठीक है रूची समझ में आ रहा है भिमलेस परभादीपक चलिए ठीक है अच्छी बात है यहां सभी तक सब सिंगल है फिंगल थे हां तो बताइए जल्दी-जल्दी से बताते चलिए आया समझ में सभी को अब इसको बता दीजिए फिर लगे हाथ बगल वाला यह कितना आएगा इसका छेत्रफल कितना आएगा पहले तो यह बताओ यह क्या है जो लिए हैं दिख रहा है मत देखो तब ही अच्छा है चलो इसका आएगा one four four सबसे पहले रेखा ने जबाब दिया है और वह भी गलत जबाब दिया है बहुत अच्छे सबसे पहले उसके ऊपर भी कुछ लोगों ने बताया था एक मिनट मांसी ने बताया था और सही बताया था बहुत अच्छे आध मेरे फ्रैको प्रियंका का भी गलत की कश लोग का गलत है नहीं वह गलत बना रहे उसे एक्च्वर में आंसर तो सही है आंसर तो सही है जैसे मैंने एक जांपल बताया ना कि अगर आपको किसी की की पाल्टी में जाना है और आप जब तक को बढ़िया से उस सिच्योशन के आधार पर बन के नहीं जाओगे ना तो वैसे इसमें का है उत्तर तो वही आएगा लेकिन उसे सिस्टम से बना के लिखना है जैसे अगर तुम वही से चला जाओगे जैसे सो के उठेओ तब तुम वही रहोगे अथुड़ा ना यह इसने सहूर बदलेगा अच्छे तरीक्या वदल देना है जैसे कि चेत्र फल निकालने के लिए कि वर्ग का च्छेदर्फल क्या होता है भूजा का स्कॉयर होता है तो भूजा कितनी है 12 है 12 का स्कॉयर होगा 144 होगा यह तो सही है इतना स्वी सही है लेकिन अभी मैं इतना चिल्ला चिल्ला के बोल रहा था तुम लोग समझें निए वह यह सेंटि मेटर का स्क्वाइर होगा क्यों होगा अगर यह नहीं पता है तो रात के 9 से 10 मेंबसिक पढ़ाता हूं रात के 9 से 10 में 0 लेबल पढ़ाता हूं उसको पढ़ लीजिए ठीक है जलत है मतलब ठीक है चलो अब इसका परिमार बताईए उसके पहले आप सभी जितने भी कंडिडेट जुड़े हैं इस कलास को तुरंद लाइक करिए कलास को तुरंद लाइक करिए देर मत करिए भीया देखो आपकी भी कुछ जिम्मेदारी है न करिए जल्دय करिए एक दिन कोक और रहाथा कि आप भाईय भायक है बोलते हां पर कुछ भाहईनें भी रहत्य हैं कुछ और भी लोग रहते हैं तो मैं सब को बोल रहा हूं भाईयों बैनों और भाइय बावियं अंकल अंटियों दादादीयों जो हैं सभी तुरंद लाइक करी ठीके हैं चलिये हो गले होगया न कि हुरा है अगय बढ़े वाई मैं लाइक करने को और हाँ करने को नहीं बोल रहारe चलो जल्दी से class को like करने को बोल रहा है, मुझको नहीं class को नहीं मित्रों तो नहीं बोलेंगे इस मित्रों तो वो बोलते हैं कौन आप समझ गया होगे, उट मांगने वाले ना देखिए नीचे नंबर चल रहा है जो लोग काफी परिसान है जैसे हरें सिंग हो गए मोहित हो गए सोनी जी हो गई उस पे आप दिन में इंक्वारी करिएगा ठीक है नंबर पर इंक्वारी करिएगा चलिए तो साथियों परिमाब बराबर क्या होता है चार गुड़े भुजा होती है आयत का परिमाब बराबर होता है चार गुड़े भुजा तो साथियों चार और भुजा भुजा कितना टोयल है इकल 48 सेंटीमीटर यह अंसर होगा जल्दी से इसको खतम करते हैं बहुत मज़ेदार बात हो गई यह मज़ावली बात नहीं होग एक खतरना कुश्चन है यह आप लोग बता दीजिए थमजाने चलिए बताइए एक वर्ग है यानि स्क्वाइर है टू इंटू टू एक्स प्लस फोर वाई मीटर है इसका जो यह मुजा है है टू इंटू टू एक्स प्लस फर वाई इसकी भूजा है यह थोड़ा अलग तोड़ा दिल में अतना लोग कर ली है बाकि हम बताएंगे कि देखिए सीधा सा है सिंपल सा है इसमें जो इसकी भूजा दी गई है वो नहीं समझ में आ रही कि इंसान एक जानवर एक साइटान का है यह कर लेंगे चलिए जूटा ही सही हां पलबर के लिए कम से कम बताया तो वो नहीं बोलने वाला हुमें कि नहीं आरा ठीक है कि जूटी बता दिया च्छाjak तो चेत्रफल बराबर क्या होता सात्यों वर्ग का चेत्रफल बराबर होताई हो पुजा का स्कॉयर क मुझा का इसकॉयर होता न तो जो बुजा दी गई तो इसकी शाइड आप इतने लिख लो एक्स प्लस वाई कि यह बहुत बढ़ा हो जाएगा लेकिन फिर बःद कर भी बढ़ा हो जाय इतना पर कभी जां में आता नहीं approach शबाय यह सैध थिसके को साथियों ये भुजा की जगह पर एक्स प्लस 2y लिखेंगे इसका स्क्वाइर अब यह थोड़ा स्टेंडर्ड हो गया अगर आपने 6 7 8 में मैद नहीं पढ़ा था डंग से तब आपको दिक्कत हो सकती है ठीक है इसका स्क्वाइर करने का मतलब यह है इसमें दो तरीका हो सकता है एक तो सूत्र लगा सकते हो आप लगा दीजिए फर्मूला एक इसक्वाइर प्लस भी का इसक्वाइर यानि यह हो जाएका फोर वाइकए स्क्वाइर प्लस टूए बी तू ए और वी यानि टू एक्सवाइ मतलब फ्र एक्सवाइ इसको थोड़ा सुन्दर लिख लो भाईया ठीक है समझ में आया ना समझ में देखो एक्चुल में यह सूत्र होता है जिन लोगों को नहीं पता है मुझे भी नहीं पता है कन्फ्यूजन में न रखिए लिख लीजिए यह इसको ऐसे भी लिख देते हैं सिच्वेशन के आधार पर इसको हम अलट पलट सकते हैं यह समझ में आया ना माहिरा जी समझ में आ रहा है अमिसा अबर्मा अनामिका प्रांसु मांसी प्रियंका फिजा सिल्पी मोहित अनुराग कुछ तो लड़कवे हाई हो नहीं वाई से नाम बोलते रहें जाद एक नहीं खायेंगे लड़किये का नाम बोलते हैं लड़कां का नहीं बोलते हैं एक्चुल में इस कलास में ना 90 परफेंट लड़कियां ही होती है लड़के क्या होते हैं या तो उनको मैं थाती है या तो पढ़ना हैं पिंगी को अधियर हो गया डी जोड के भी निकाल सकते हैं ना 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 बिलकुल न जोड के इसमें निकाल सकते हो ऐसे अगर इसमें जोड होगे तो फिर गडबन हो जाएगा क्योंकि यह फर्मूला बन रहा एक इसक्वायर में कहीं भी जोडने का मतलब होता ही नहीं है हम स्कूर में जोड़ के निकाल सकते हैं तो बहुना हो चचा हो अगर एक फॉर में फॉर जोडबा ना तो आठाए जबकि यह गलत है आप इसकुर को जोड़ नहीं सकते हो आप इसको ऐसे कर सकते हो ऐसे कि समझ रहे हो ना ऐसे लिख लीजिए आगे बढ़ें अगर ख़स्तम करना है तो जल्दी जल्दी पढ़ाना पढ़ेगा अगर detail में समझाना है तो टाइम जादा लगेगा अप लोग क्या कह लोग की detail में समझाऊ यह जल्दी जल्दी ख़तम करूं अगर आप लोग कह रहे हैं कि जल्दी-जल्दी खतम करें तो आप लोग A लिख के कमेंट करें अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं DTL में समझाऊं अराम-अराम से प्यार से बढ़िया से तो B लिख के कमेंट करें मैंने ए और बी लिखने को बोला है कोई बी नहीं लिखेगा और ए भी नहीं लिखना क्या करो भई ए अभी देखों रोंक रहा था फिर भी यह लोग लिख दिये ना वही तो थोड़ा टाइम लगेगा कुछ लोग कभी कभी आ जाते हैं जल्दी जल्दी करने लगते हैं तो जिनको जल्दी थी वो चले गए मैंने पहले बताया था जिनको जल्दी थी वो चले गए तो अगर आपको भी जल्दी है तो आप भी चले जाओ पढाएंगे आम ऐसे ही चलिए तो यह हो गया एक वर्ग का बिकरड दिया है भाईया वर्ग का बिकरड दिया है एवाई साहब एक मिनट इसमें मैं एक सूत्र नहीं लिख वाया था वर्ग के बिकरड की लंबाई ये फार्मूला लिख लिजिए वर्ग के बिकरड की लंबाई ये सूत्र भी लिख लिजिए लंबाई बराबर अंडर रूट दो इंटू भुजा अगर बिकर्ड निकालना है तो यह होता इसका फार्मूला ठीक है बिकर्ड मतलब जानते हो डाइगोनल आप कुछ कहेंगा है इंगली से बोल रहा भाई इधर देखो मैं यह बताना चाहता हूँ आप लोगों को दिख र कि यह कि समझ रहा हो ना अगर इनकी साइड यह 55 सेंटीमीटर है चारो तरफ और हमें बीसी निकालना है तो कैसे निकालेंगे कि दिख तो रहा है ना पूरा कि समझ यह चलिए अब हम एक कुईस्टन ही दे देते हैं इसका भिकरण दिया है यही लिख देता हूं आपको यह निकालना है बुजा बताओ कितना है पता ये कितना हैगा जारा को और बीच बीच में लाइक करते जाईए और एक चीज और प्रामिस करेए अपने आपसे वादा करिए आज तक किसी का वादा न निभाया हो लेकिन मेरा निभाईएगा इस कलास को जब कलास खतम हो जाएगी न तो अपने वाटसप गुरूप में और अपने वाटसप के स्टेटस में लगा दीजिएगा ठीक है अक्सर मैं स्टेटस देखता हूं लोगों का कभी कभी तो लोग बड़े खतरनाग खतरनाग चीज़ लगाए रहते हैं समझे रहे हो मतलब देखो तो भावनाव में ही खो जाओ बहे जाओ जैसे मैंने स्टार्टिंग में अभी कलास शुरू करने के पहले बोला था ना दिल के अर्मा और आगे सुने था ना आप लोग मेरी आवाद थोड़ी बेसुरी टाइप के इसलिए मैं गाता नहीं चलो तो भी या कुश्चन ये है कि ये वर्ग का क्या बिकड़ है तो बिकड़ की लंबाई हमें दी गई है और ये फार्मूला लगा देना है चलो भाई बुजा का स्कॉयर भी ह होता है का हमें तो लग रहा है कि भुजा का स्कॉयर होता है का कितना आएगा कि अरे वाँ मैंने थोड़ा सा बोला ये सब जान गए तो ये वर्ग के बिकड़ की लंबाई दी गई है फाइप इंटू अंडरू टू बराबर फार्मूला लगा दीजिए अंडरू टू हमें क्या करना है भुजा फाइंड करना है क्या करना है भुजा निकालना है न कर लेंगे कि नहीं यहां से आप लोग ऐसे कुछ कुछ कुश्चन था एक मिनिट कितना एगा पांच आएगा कि पचीस आएगा लेकिन मुझे इसमें कुछ गलत लग रहा है अब ये गलात नह रोगी पहां को थोड़ा ठीक हें लुटाने विपालए क्डप्टे तों होगों में सबस्क्राइन में इसें यह परम हो गया श청 दाख दोड़ा रहे हाँ अचैनल नहीं जान चाल चुर्जा मैं आगर अस्वाइग से हम रहेंगे यह स्माइल भाग में हो जाये वह Religion यानि पांच बराबर भुजा कहने का मतलब क्या आ गया भुजा कितने आ गई पांच सेंटीमिटर मैंने पांच लिखा भी था तो तुम लोग ऐसे भी नकल कर लिए समझ गये ना इस तरह से अगर मैं एक सवाल और पूछूं भाई थोड़ा थोड़ा हाइं कर रहा नहीं है एक मिनिट देखने दो यार मुसीबत में मुसीबत का है को आ जा रही है क्यों मैंने ठेका लिया सारी मुसीबतों का का मेरे पास ही क्यों आ रही है अकांचा प्रीती रेखा राजा अलम प्रीती यादो क्रिफना रुची बहुत अच्छे बड़ी गूट चलिए तो इसका अगर मैं एरिया पूछू तब भी आप लोग कर लोगे एरिया भी निकाल लोगे न हम आप चलेगा अच्छा चलेगा ठीक है तो आप लोग कर नहीं तो यह टॉपिक खत्में नहीं होने आएगा बहुत सारे प्रस्नों हो जाएंगे ठीक है एक और बताईए अगर इसकी साइट 2.5 cm है भूजा 2.5 cm है तो आप लोग इसका छेत्रफल और पारिमाब बताना ठीक है चेत्रफल और पारिमाब बताईएगा अब पानी वानी पी लीजिए पानी पी के मैं सोने को नहीं बोल रहा हूं और कापी कलम उठाईए मैं कुछ लिखवाने चल रहा हूं इसी के बारे में लिखिए चलिए अब हम लिखेंगे वर्ग के गुड या फिर वर्ग की हैं हेटिंग लिखिए वर्ग की बिसेश्थाएं है नीलम यादो रेखा अमिसा सुप्रिया प्राना प्रियंका चांदनी मादुरी ठीक है चलिए तो वर्ग की बिसेश्थाएं क्या होती है भाईया समझो इधर फाइड में जरध्यान से कुछ बिसेश्था इनकी है नमबर एक पहली बिसेश्था क्या होती है कोई बताएगा एनिवन कोई बताएगा वर्ग की पहली बिसेस्ता ये है कि वर्ग की चारो बुजाएं बराबर होती है लिख लेजिए वर्ग की चारो बुजाएं बराबर होती है ये पहली बिसेस्ता हो गई दूसरी बिसेस्ता लिखिए सिकेंड नमबर वर्ग के परते कौन नब्य अन्स के होते है वर्ग के यानि की इस्क्वाइर वर्ग मिन्स इस्क्वाइर इस्क्वाइर के एबरी एंगल 90 होते है यानि राइट एंगल होते है मिन्स समकौन होते है चाहे तो ऐसे लिख लो कि वर्ग का परते कोण नब्यंस का होता है या फिर वर्ग का परते कोण समकोण होता है ठीक है तीफरा लिखिए वर्ग के बिकर्ण एक दूसरे को सम्दुभाजित करते है वर्ग के बिकर्ण यानि डाइगोनल बिकर्ण मिन्स डाइगोनल ये एक दूसरे को क्या करते हैं इंघली स्ञेट करते हैं इंगलिस में ही बोलते हैं इंटरसेक्ट मतलब परतिछ्षेधित इंघली संदुभाजित क्यों भाई इंगलिस में थोड़ा confusion है आप लोग बताना सही क्या है हिंडी में बोलेंगे क्या करते हैं सम्दू भाजित करते हैं ठीक है और इनकी कुछ बिसेश्थाएं आप लोग लिख लीजी अगर याद आ रहा है तो बस इतनी सारी ही होती है क्योंकि वर्ग बचारा छोटा सवैसे ही होता है तो इसके बहुत सारे गुंड पर गुंड नहीं होते हैं और यह गुंड पर गुं चैनल पर सारी कलास की जिम्मेदारी हमारी ही होती है किसी को कलास नहीं मिल रही तो वह भी फोन करके हमें गरी आता है हमी सुनते हैं हां बाकि हमारे लोग साथ में हैं हेल्प करते हैं हमारी उनके लिए धन्यवाद उनको लेकिन सुनना हमीं को पड़ता है और आप लोगों नजर में है बाकिया में कितने अच्छे हैं वह हमें पता है ना चलो तो यही क्या होती है विसेश्टा होती है कि अगला इसमें अगला फिकर पढ़ना आपको ब्रित क्या पढ़ना है ब्रित यहीं सर्कल सर्कल यह ऐसे ही खतरनाक होता है कभी गोल चीज मुझसे बनी नहीं आद तक कि या यह भी देखो अच्छा नहीं बना रोटी तक नहीं बनती है गोली भाई बुरा मत मानना वैसे भी मच्छे हैं वो तो बोल देते हैं मजाक में आप लोगों को तो कोई गलत मत समझना चलो यह क्या है ब्रित अब वर्ग के बारे में जो भी यहां पर important था मैंने बता दिया मैंने बता दिया अब क्या होगा अब यहाँ पर हम square की बात क्राइब करेंगे और circle की बाते स्टार्ठ करेंगे यानि ब्रित ब्रित मतलब circle थीक है circle घोता इनके बारे में पढ़ना है डीटील से पढ़ना है लेकिन मुझे आएयम बहुत कम बचा है आज ही पढ़ा देंगे तो कल काही को आओगे यह नहीं आओगे तो फिर आगे देखे का कौण कि बहुत आके चिलाओँ अच्छे अच्छे से पढ़ाऊं कोई देखेगा नहीं तो मैं पढ़ाऊंगा कि इसमें आज नहीं पढ़ाओंगा और कि आप लोगों को कुछ क्वेश्चन इसमें करवा देता हूं और भी कुछ क्विस्चन आप सुनिये और बताईये, सुनिये और बताईये, सम्बाहू तिर्भुच का छेतरफल कितने लोगों को याद है, इaja इमांदारी से बताना, सम्बाहू तिर्भुच का छेतरफल लिखवाया था ना सूत्राना चाहिए संबाहुतिर बुच का छेतरफल बताया था ना बिसंबाहुतिर बुच का छेतरफल हीरोन फार्मूला याद है वो हीरोईन फार्मूला क्या बोलते हैं उसे हीरोन बोलते हैं हीरोईन नी बोलते हैं रे उसका मतलब अलग है वो हीरो ही न अलग है जिसमें तीन बुजाएं आसामान दी होती है तो लगाते हैं पहले पेरिमीटर निकालते हैं फिर फार्मूल लगाते हैं तिर बुज का छेतर फलका ना याद है ना आपको डियलेड की और कलास होती है चांदनी जी अभी तो सिर्फ एक होती है एक्टुली हमारे पास बहुत सारी कलासे हैं तो हम सिर्फ मैथ ही मैथ पढ़ा पाते हैं बाकि हमारी कोशी से भविस्य में जल्दी ही और भी सारे सब्जक्ट होंगे लेकिन अभी सिर्फ मैथ ही चल रही एक सवाल और बताईए 181 का जो कोन है यह किस परकार का कोन है No.A क्या ये अधिक कोन है No.B No.B K्या ये ब्रिहत कोन है No.C क्या ये संपूर्ण कोन है आपसम तो बहुत आसान है A, B, C में से कोई एक option बताईए 181 का जो angle है वो किस तरह का angle है अधिक कोड है या अप्टिूस angle है या acute angle है बागी तो English मुझे आती ही नहीं क्या है इसको अधिकांस अधिक कोड ही बताएंगे अधिकांस लोग अधिक कोड ही बताएंगे अनुपम कौसल्य मौर्या अनामिका, दीपका, प्रभा, मांसी विनोध, सुप्रिया, अमित रुची रानी सिंग ये अधिक कोड नहीं है नहीं है नहीं है मैंने पढ़ाया है अगर आपने नहीं पढ़ा तो जाके पढ़ पढ़ो उसी पढ़ लो हाँ किस परकार का कोड है 151 अधिक कोड है या बरिहत कोड है या रिजू कोड है बताईए जरब बताईए किस तरह का है आना चाहिए आप लोगों को पहले कुछ कुश्चन बताईए फिर लाश्ट में मैं एक लाइन में पूरा कांसेप्ट बता दूंगा कोड का जिन लोगों ने कोड वाला चैप्टर नहीं पढ़ा है उनको भी आने लगेगा कि बताईए 151 151 क्या है अप्ट्यूस हेंगल है अप्ट्यूस मतलब OBTUSE यानि अधिक कोड है अधिक कोड की परिभासा का होती है बहिया बताया था न गाइन्टी वन से ले करके 179 के बीच के जितने भी कोड है वो सभी अधिक कोड कहलाते हैं कितने से 91 से ले करके 179 तक और मनें बताया था इसमें वही एक्जांपल दिया था वफा बेवफा वाला न आप लोग कोगई काहे बताते हो क्योंकि यह आप लोगों को बहुत प्यार से दिमाग में बैट जाता है है ना इसमें वह भी बताया था चार कोण ऐसे होते हैं जो एक दूजे के लिए ही बने होते हैं उसमें तीसरे की जगा नहीं होती है है ना चार होते हैं न वो और दो ऐसे होते हैं जो कुछ कुछ दिन जिससे तालमेल बन जा उसी के साथ settlement हो जाते हैं बताया था ना जब कोण पढ़ा रहे थे जो लोग जुड़े रहे होंगे उनको याद होगा उनको याद होगा ना तो वो कौन-कौन से हैं भाई जो एक दूजे के लिए ही बने होते हैं तीसरे की जगा नहीं होती उसमें कौ समकोड में कोई दूसरा नहीं होता है आशनी ही अस्वाले कोंद था हो failing भी संदेंके नहीं कि टेश्पूर इंगल बताया था कंप्लीट अंगल में सिर्फ 360aşरय काही रहता है कि होता है कि और कोई दूसरा नहीं होता है बताया था न और रिजु कोण बताया था जिसे इस्ट्रेट एंगल बोलते हैं वो भी सिर्फ 180 अंसका ही एक एक कोण होता है उसके भी और कोई दूसरा नहीं होता है एक और बताया था सूनने कोण बताया था बाकी दो ऐसे हैं खतरनाक जो अधिक कोण और नियून कोण है उनके 18 कोण अलग-अलग होते हैं बहुत सारे होते हैं अलग-अलग बृत पढ़ना है क्लाफ नंबर ये 33 है डी एल एडी डी डी डिप्लोमा इन इलिमेट्री एजुकेशन क्या आप लोग जानते हैं बृत कौन से जानवर का नाम है भई हाँ सर्कल क्या है इसके बारे में संपूर्ण जानकारी पढ़ना है सर्कल क्या है बृत क्या है उस बिंदु के बिंदुपत को उस बिंदु के बिंदुपत को जिसकी किसी इस्थिर बिंदु से दूरी सदव एक समान रहे क्या रहे सदव एक समान रहे उसे क्या कहते हैं बृत कहते है यानि उस बिंदु के बिंदुपत को जिसकी किसी इस्थिर बिंदु से दूरी सदव एक समान रहे उसे बृत कहते हैं इसके बारे में संपूर अध्यन करना है ठीक है उस बिंदु के बिंदुपत को जिसकी किफी निश्चित बिंदु से दूरी हमेशा क्या रहें एक समान रहें यानि यह जो सेंटर है यहां से आप किसी भी तरफ को ना पोगे हमेशा दूरी क्या आएगी एक को लाएगी समझ में आ रहे ना तो आप लोग उमीद है कि बृत समझ गया होंगे परिभासा लिख लिजिए इसमें में है जो मैं वो बता रहा हूं अब समझ यह सातियों इस पॉइंट को हम लोग सी से प्राया डिनोट करते हैं और इस सी को क्या बोलते हैं केंद्र बोलते हैं क्या बोलत ओक और इस center से इस परिधी यानि जो चारो तरफ ये खीचा गया है इसको मिलाने वाली रेखा अगर हम इसका नाम A लिख दे तो जो A C है वो क्या है त्रिज्या है किया है साथियों त्रिज्या है जिसे English में radius बोलते हैं तक एसे इक वृत्एयों इसे radius बोलते हैं आप लोग मुझे बताओ कि एक ब्रिद्ट में कितनी रेडियस खीची जा सकती है एक ब्रिद्ट में कितनी तरफ जयाएं खीची जा सकती है पहला आपसन है केवल एक दूसरा आपसन है चार तिरिज्याएं तीसरा आपसन है तीन और चौथा आपसन है अनंत बहुत सारी कितनी बोलो प्रिया कुमारी ठीक है बहुत अच्छे बाई पंकज अभी से कुसवाहा चांदनी आदित ठीक है बहुत अच्छे जिनों ने जबा खिंच सकते हैं infinite खिंच सकते हैं इसकी कोई limit नहीं होती है रही रीखा सीधा अगले तरफ जाके तच कर जाए मानलो अगर यहां पर हम भी लिख देते हैं तो साथियों यह रेखा पूरा-पूरा जो AB है बाबू इसको क्या बोलते हैं ब्यास बोलते हैं क्या बोलते हैं जिसे इंगलिस में डामेटर बोलते हैं क्या बोलते हैं डामेटर बोलते हैं तिरिज्जा को इंगलिस में रेडियस बोलते हैं यानि A C is radius और A B is diameter and C is center समझ में आ रहा है ना आ रहा है ना लेकिन अगर कोई रेखा केंदर को न टच करे यह ऐसे इसी में अपना कूदे भांदे तब क्या होगा भया मानलो इसका नाम D और E हो गया बताएए D E को क्या बोलेंगे नाम बताओ क्या बोलेंगे इसे हम लोग पढ़ रहे हैं सरकल ब्रित पढ़ रहे हैं तो साथियों कोई रेखा जो केंदर को टच ना करें जैसे मैंने उधर दो खींचा है D E और वैसे निकल जा साइड से तो उसे क्या बोलते हैं कॉर्ड बोलते हैं C H O R D यानि हिंदी में इसे जीवा कहा जाता है क्या कहते हैं जीवा कहा जाता है आयूसी राजपूत अन्नु सुकला प्रकास इस्टेटस फॉर यू रचना दीपेंदर क्या बोलते हैं जीवा बोलते हैं भाया क्या बोलते हैं बाबु जीवा बोलते हैं तो D E क्या है जीवा है जिसे इंगलिस में कॉड बोलते हैं लिख लेना ठीक है तो ये क्या हो रहे है ये आप पढ़ रहे हो सरकल बृत तो बृत की ये थोड़ी थोड़ी बेसिक फंडमेंटल है ठीक है और जो ये चारो तरफ की बाउंडरी होती है न भाईया ए बाबू राजा समझ लो थोड़ा सा न यार इसको सरकंफरेंस बोलते हैं या फिर प ठीक है समझ में आया न ये तो थी इनकी बेसिक बातें जो मैंने आपको बता दिया अब इनकी कुछ और भी विसेश्थाएं क्योंकि आपको इन्ही की बारे में आज पढ़ना है विसेश्थाएं सही लिखा हूं न मैं सही तो लिखता हूं लेकिन कभी-कभी गड़बा जा आता है हिंदी बड़ी कटी इसको ऐसे बोलते हैं इंग्लीज में इसको प्रपर्टी बोलते हैं प्रपर्टी जो के साथ हूं भी सेश्थाएं क्या होती है इसे करेक्टरिक्ट्स भी बोलते हैं जो भी हो छोड़िए हम लोग हिंदी में पढ़ेंगे इनकी क्या-क्या भी स तृज्याएं हमेशा बराबर होती हैं एक ही बृत्य की तृज्याएं हमेशा बराबर होती हैं लिख लिए दूफ्रा लिखे अब बृत्य को सभी बृत्य को सभी ब्यास केंद्र पर सम्दुभाजित करते हैं ब्रित्त को सभी ब्यास केंद्र पर सम्दुभाजित करते हैं यानि अगर इसमें से हम जीवा को हटा दें इसमें से अगर हम जीवा को हटा दें तो ये ब्रित्त दो भाग में बट जा रहा है दो पार्ट में बढ़ जा रहा है कौन-कौन एक तो ये ए भी हो गया और एक इधर वाला ए भी जैसे एक तर्बूज है बीच से काट दीजिए तो तर्बूज आधा-धा हो जाता है न वैसे ब्रित को क्या करता है जो ब्यास होता है वो दो भाग में बाटता है बराबर-बरा दूसरा दूसरा हो गए न तीफरा लिखिए पहला मैंने लिखवाया साथियों एक ही ब्रित की सभी तरिज्जाएं आपस में बराबर होती है दूसरा ब्रित के जो सभी ब्यास होते है ऐसे बोल सकते हैं ब्रित के सभी ब्यास ब्रित को दो बराबर-बराबर भागों में ब अगला लिखिए, यदि दो बृत्थ की तिरिज्जाएं आपस में बराबर हैं, तो दोनो बृत्थ आपस में बराबर होंगे, ठीक है? तो दोनों बृत्त आपस में बराबर होंगे चौथा नमबर लिखिए बराबर बृत्तों की परिधी भी आपस में बराबर होती है बराबर बराबर बृत्तों की परिधी यानि सरकंफरेंस भी आपस में इक्वल होती है लिख लिजिए अगर आप वास्तों में पढ़ने वाले हैं तो जरूरी है लिखना ठीक है ये बृत्त की क्या है खासियत है नहीं लिख पा रहें तो वीडियो को थोड़ा बैक करके फिर से सुन लिजिए वीडियो थोड़ा पीछे करेंगे फिर सुनाई पड़ेगा बृत्त के भीतर अगला लिखिये बृत्त के भीतर किसी बिंदु से केंद्र की दूरी हमेशात रिज्जा से कम होती है बृत्त के भीतर किसी बिंदू से केंदर की दूरी हमेशा तृज़्जा से कम होती है जैसे एक्जांपल के लिए मैंने कहा है इसमें A-C तृज़्जा है अगर मैंने एक्ठेवर खीज़ दिया O-C तो ये भी क्या है तृज़्जा है लेकिन अगर बृत्य के भीतर हम कोई point ले लेते हैं मालो यहां ले लिए तो अगर हम इसको मिलाते हैं माल लेते हैं इसका नाम हमने रख दिया जड रख दिया तो साथियों जो C और Z है ना इसकी दूरी इसकी दूरी हमेशा A, B या O, C या B, C से कम होगी यही कहा जा रहा था समझ मैं है ना जैसे कोई और point ले लेते हैं यहां ले लेते हैं मालो इसको मैंने यहां मिला दिया तब अगर इसका नाम मैंने Y, C रख दिया तो यह Y, C की जो दूरी है Y, C की जो लंबाई है वो हमेशा B, C या A, B से कम होगी क्योंकि यह परिधी में टच नहीं कर रहे है उसके थोड़ा पहले ही है समझ मैं है ना भाई यह प्रिया कुमारी को बलग करी है इनको पंकज की बड़ी फिकर हो रही है और पंकज को इनसे जादा मतलब और जादा फिकर है तो इनको लोग को हटाईए यहां से क्योंकि पढ़ने दीजिए यह छोटे बच्चों की कलाफ नहीं है यह उन लोगों की कलास है जो इस छेतर में महारत हासिल कर चुके है अब उनकी इच्छा नहीं इसमें और कुछ करने की है ना तो ऐसे इन लोगों को यहां से हटाईए अभी लोग नादान है अभी इक्सपर्ट नहीं हुए है चलिए छठमा नमबर लिखिए एक केंद्रिये एक केंद्रिये बृत्त कभी आपस में काड़ते नहीं है कभी आपस में काड़ते नहीं है एक केंदरीय बृत्त कभी आपस में काड़ते नहीं इसमें कुछ मैंने और भी चीजें लिखके रखा था लेकिन वो मिल नहीं रहा है हो गया एक बृत्त का केवल एक ही केंदर होता है सबसे बड़ी बात ये भी है एक बृत्त का केवल एक ही केंदर होता है एक ही सेंटर होता है एक से अधिक केंदर बृत्त में नहीं होते हैं समझ गए ना ये था बृत्त की विशेष्टा है जो मैंने लिखवा दिया साथ आप लोगों ने उमीद है कि लिख लिया होगा ठीक है अच्छा पांकज दो लोग है ठीक है कोई बात नहीं किसी को बलाक नहीं किया जा रहा लेकिन आप लोग बात मत करो सिर्फ पढ़ाई करिए सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई कुकि वक्त जब बीत रहाय जैसे जो लोग D.L. aid कर रहे हैं वहां तो अक्सर 18-15 तक हो गए अनेमाले दो शी तीन साल में ना लोगаз यह नहीं पूछेंगी आपके कितने बाइश्रेंद है कितने गल्प्रेंड है कितने फ्रस्रेंड है यह पूछेंगी कि करते क्या sotto करते क्या हो? कमाते कितना हो? क्या प्ररोफेसन है आपका? क्या इसे मू बना लोगे? का करोगे? इलागे दिखा दोगे फॉन करके आप बाबू दिखा हीतु का बॉला वाता है का करोगे बता इसलिए पढ़ लीजिए पढ़ लीजिए बड़े अनुभव के साथ बोल रहा हूं यह सबाब समझ रहे होंगे तो क्या इसमें मैंने आपको प्यास बता दिया तिरिज्या बता दिया परिधी बता दिया केंद्र बता दिया था मुझे तो नहीं लगता कि इसमें और कुछ बचा है हो गया और क्या है इसमें ब्रित्त खंड परिकेंद्र कुछ चीजें हैं जो यहां पर नहीं बताई जा सकती हैं उनको गोला परकार पट्री पेंसिल से दिखाना पड़ेगा ठीक है तो यहां पर वो नहीं हो सकता है हाँ कुछ कुश्चन आप लोग कर सकते हैं क्योंकि मैंने इसमें कोई सूत्र नहीं बताया है तो लिखिए एक ब्रित्त की तिरिज्या तीन सेंटीमीटर है तो ब्रित्त का ब्यास बताईए एक ब्रित्त की तिरिज्या तीन सेंटीमीटर है तो ब्रित्त का ब्यास बताईए देखिए यह बातें छोटी-छोटी होंगी भले कुश्चन बहुत छोटे-छोटे हैं सूत्र बड़े छोटे-छोटे हैं लेकिन यह आपको आना चाहिए जरूरी है कि कैसे यह कोасть है रूसें बताया अनुपाम और रहा चाहिए कि थीख बहुत अच्छे बहुत अच्छे ऐख सरकल हो गया मान लेता हूं कि यह थी सेंटीमीटर है यह क्या है कि सिम्पल सा बात है मैंने अभी बताया है वह दोत दिन से बता रहा हूं बतातें बढ़ाया बढ अगर ब्यास को डि मान लिया जाइए है तो डो इंठीन आर यह कंब ला होता है इसी को सफटो थे अगर आर निसगाइगा यह सूत्र होता है इनकी त्रिज्य रुज्य निकालने का समझे रहे हो न आप लोग तो मैंने कहा था कि अगर त्रिज्य थ्री सेंटिमीटर दी गई है आपको ब्याफ निकालने है तो आप डबल कर दीजिए हो गया हो गया लेकिन लेकिन का है अगर इसकी परिधी निकालना हो तो कौन-कौन कर लेगा भई अगर इसकी परिधी निकालना है तो क्या आएगा अच्छा इसकी परिधी निकालना के बताओ साथ रख लो इसको कि तिरिज्य को साथ सेंटिमीटर ले लिजिए आप बताइए इसकी परिधी कितना आएगी यानि circumference निकालना है मतलब ये पूरा पूरा निकालना ये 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 परिदी कितना आएगी इसका तो कौनों को सुत्रवे नहाद होए circumference कितना होता है 2 pi r होता है ना 2 pi r होता है ना तो भई सिंपल साहा लगा तो 2 pi r हां सूत्र लगा दीजिए 2 pi r टू इंटु पाई कमान बाइस बटा साथ आर कमान साथ देखो मैंने अभी इसलिए इसको बदल दिया था ये कट जाएगा 44 आएगा 44 cm कितना आएगा 44 अंजली बर्मा दिपेंद्र ठीक है अगर ये सिर्फ 3 रह जाता तो क्या करते तो यहां कटता नहीं बस और क्या और पाई कमान भी न रखते फिर यानि 6 pi आता अगर इसको आर को 3 ले लिया जाए तो 6 pi आता ठीक है अगर पाई कमान राख भी दोगे तो कटे बटे गा तो आए नहीं को न मतलब निकलेगा नहीं को संभाज में आ रहा है न लेकिन आप लोग कलास को लाइक कर रहे हैं वाई क्यूं मजा नहीं आ रही है कुछ सेर सायरी जो जोग चुटकुल्णा लेका आय करे का हैं मज़ा भी आए बीच बीच में सभी साथी फट से कलास को लाइक कर दीजिए तुरंट जल्दी करिए इसमें ये जो भी थे बृत्त में लगबग हो गए अब कुछ रचना वाले टोपिक हैं जो यहां पर बीना आउजार के नहीं हो सकते हैं और वह आउजार यहां पर दिखनी पाएगा क्योंकि यह कैमरा बड़ा दूर है मतलब गोला परकार पट्री पैंसिल और यह सारी चीजें इसका मैं आपको वीडियो दूँगा या कल के लाइब में दिखाऊंगा कुछ बेवस्था करूँगा इसमें कुछ परमिये भी सिद्र करवानी है जैसे कि वरित्य के केंड़ को जीवा केमध्य बिंदू से मिलाने वाली रेखा जीवा पर लंब होती है सिद्र कीजे वरित्य की दोत रिज्जा होती है ब्यास की आधी होती है वगएरा वगएरा तो जो सिंपल सी चीजें थी यहां पर बताने लायक मुझे लगता है कि वो हो गये है अच्छा यह बताईए आयत के कोई गुण बताईए आप लोग रेक्टेंगल की कोई प्रपर्टी याद है आपको बोलिए आयत के गुण कोई भी एक प्रपर्टी बताईए आप लोग मेंने पढ़ाया है कि आयत का कोई एक ऐसा गुण बताई यह जिससे सिद्ध हो जाए कि वह आयत है जैसे सब लोगों का कोई ने कोई गुण होता है ना कि कुछ लोगों का गुण होता है बाल वाल बड़े धंक से बना के चलते हैं तो उनको कोई भी अगर पूछेगा बताओ बताओ किसके बारे में अरे वही जो बलवाई से बना के चलता है यह चलती है मतलब कुछ जादा बोलेंगे तो गड़बड हो जायागा इसलिए नहीं आप लोग समझ गया होंगे ना कि कलास सही चल रहा है ना फास तो नेरा वीडियो ना ठीक है मैंने पूछा कि आयत का कोई गुण बताइए तो इसमें सबसे पहले जो जबाब आया है वह है फीजा खान का इन्होंने कहा कि परते कौन नब्बे का होता है तीन सम 180 यह तीन सम सब्सक्राइब है और को यह निवन प्रीति क्रियासन सामने सामने की भुजाएं बराबर होती है बिल्कुल सही है अनुपाम जी बहुत अच्छे अंजली रूची और रचना कमेडियन अमेस हासमी हर कोंडब्बे का नहीं होता प्रते कोंड ऐसे बोल सकते हाँ यह भी सही ह है अगर हम बोलें मोटा मोटा आपने पूरा डीलेट का किताब यह खतम कर लिया यह यह निवीटी सी का कोर्स आज से खतम हो गया बड़ी खुसी की बात है मुझे पता भी नहीं था खतम हो गया तो आपका समेंस्टर की जो कलास है बत्तीस कलास में सब खतम हो गया है अब डीपली इसमें रिवीजन करना है किसी को अगर लगर आए कि कोई चैप्टर छोड़ दिया गया जो आपको नहीं पढ़ाया गया तो बताईए डीए लेड यानी बीटीसी पर्थाम समेंस्टर का मैथ का कोर्स खतम हो गया है लेकिन जाना नहीं खुसी मचा के कि जाओ चलो डंस करो कल से अब तो खतम होईगा नहीं अभी ये खतम हुआ है मतलब नार्मली खतम हुआ कि कोई इलजाम न लगा है मेरा कोर्स नहीं खतम इसको गहराई से चाट डालेंगे पूरा एक तरफ से समझ रहो ना मतलब समझ रहो कि नहीं जो मैं कहना चाहता हूं अभी इसको क्या करना है खुब अच्छे से रिवाईज करना है खुब अच्छे से इसको क्या करना है रिवाईज करना है जो जो चीजे मैंने रूल में प कि डान्स करना भी शुरू कर दिये कुछ लोग चलो तो एक कोईश्चन बताइए संपूर्ण कोड कितने अंसका होता है संपूर्ण कोड मींस कम्प्लीट एंगल कितने डिगरी का होता है अगला कुष्चन सबसे चोटा नियून कोड कितने डिगरी का होता है अंजली यह तो बहुत पहले बता दिया गया होगा अगर आपके चेप्टर में होगा तो सबसे पहला जबाब आया है इसमें सुप्रिया का फिजा खान और पंकज तीन लोग का नाम बोलूंगा बस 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 सबसे चोटा नियून कोड कितने डिगरी का होता है एक्सोसियंस के कोड को क्या कहते है उसका नाम क्या है रचना गलत है सिंगल बॉय तुम्हारा भी गलत है बच्चा अब वंसी का ठीक है सही है लगबग सही है चलो भीचा खान ठीक है साक्षिक क्यों corr 103 से नीचे निवस कोड नहीं होता है का एक्सोसियंस के सबसे पहला इसका जो सही जबाब آया है एक्सोसियंस के कौड को रिजु कौड बोलते उनका नामीदीपेंद्र की बैूँ अच्छे बैरी गुड दिपेंदार बहुत अच्छे ठीक है, यह आप लोग ने पढ़ा है ना, पढ़ा है ना, एक एकदम छोटा सा, इस से छोटा कोईश्चन बगवान बना के गये ही नहीं, तुम्हें वह ही बता देता, कि प्रभू जाने चलो है कि एक एंगट फॉट का है और एक एंग़ मैं हमान लेता हूं कि 75 का है तो चचा बताओ की का होगा सी नंबर कितने का होगा पंकज रभी कुमार हाँ बोलिये बोलिये कितने का होगा सोचिए और बताइए कर लेंगे इसको भी अच्छा यह रिवीजन है हो रहा है क्या हो रहा रिवीजन हो रहा है क्योंकि सब खतम हो गया भाई सिंगल बाय तुम तो बड़ा अजीब टाइप का कमेंट कर रहे हो खतरनाक टाइप का लेकिन उत्तर तो गलत है अनुपाम का सही है गौतम का गलत है और सुप्रिया का सही है माहिरा का सही है रेखा का भी सही है प्रियंका ठाकुर जी सही है कि अहीं से हैं आप लोग शिद रिषसा में जा रहा हों है कि एक और बताईस है कि वॉन अपंवाइब को पर्फेंटेज में कनर्ट करेंगे तो कितना पर्फेंट आएगा भाई यह वतादो लगों के साथ साथ में गुप बच्प वाहाई है वो लोग उसको ना करें बंद कर दें क्योंकि मैंने देखा है सुना है कि लोग पढ़ते भी रहते हैं कोई मुझ भी देख रहें कुछ भी करने बिच बिच में उपर सही से नोटिफिकेशन आता रहता उसमें भी दिमाग जाता रहता है तो इस दिमाग का उपयोग सही जगा तश्थ कर दो कीया था दीपेंद्र हैं ने बहुत अच्छे तरीके से बताया था यह थी पेंद्र बहुत च्सane करने के लिए हमेशा क्या करते हैं गुरुаж जी हमारे हम लोग का बडा मजा लेते थे कि आफ आने यांद और गाउंगोज से तो इसा ने परेजन बखिये और परेजन बाइब करेंगा इसले क्या करिए पढ़ने के तुरंद भाद रीजा न करिये यह नहीं की नांगे बाकी यह थया को सब्सक्राइब तुर की मांगे रह जाएगा और जब तक रीजन नहीं होगा तब तक किया होगा प्रती कि बसे ग्रॉन के जैसे तक मोँ الذي करते हैं तभी कुछ बोलते हैं तो वैसे क्या इसमें भी कंफर्म करना है आपको कि आगे एक और बताइए अगर किसी परिक्षा का पूड़ांग कर आड़ सो है हुआ है और कोई उसमें से प्रातांग 680 नंबर पाता है तो कितना पर्फेंटेज है आओ अ कि बताइए कितना पर्फेंट है दक्षा आपका सही था लेकिन आपने पर्फेंटेज का चिन्न नहीं लगाया था कि पांकष के त्सक्राइन के का लगाने के कारण आपका गलत त। कि बताए जबा दीजिये कितना औहों कि बोलिये यह बाई साव यह मैंने पढ़ाया था ना आपको CP यानी क्रे मुल्ले किसी बस तुका CP यानी क्रे मुल्ले 1200 रूपए है यस पी यानी की सेलिंग प्राइस उसका 900 रूपए है तो यह बताओ परफेंटेज प्रॉफिट कितना होगा पढ़ाया है ना मैंने इसको कि नहीं पढ़ाया है ना पढ़ाया है ना बताओ चलो बहुत अच्छे बाई बेरे गोड इसमें अगर मैं बात करूँ अंसर देने वालों की कमी नहीं है एक से खतरनाक भी रही है इसमें सबसे पहला जबाब लकी ने बताया है 85 परसेंट अनु बल्यान ने भी वही बताया है लेकिन इन्होंने परफेंटेज नहीं लगाया एक कदम और आगे हैं पंकज ठाकूर बहुत अच्छे उस्वारी प्रियंका मतलब नाम एक जैसे है तो गड़ बड़ो जा रहा है साथियों इसका परफेंटेज निकालने के लिए मैंने सूत्र बताया था आपको प्राप्तांक को गुड़ा करना है 100 से क्यों भाई यह है यह ना पुड़ांक से भाग दे देना है यह भाई रुक जाए एक मिनिट पुड़ांक 800 था यही करना है न दो जीरो से दो जीरो ग आठ ठाई चौशाट अट बंचे चालीस 85 परफेंट वालों का सही है यह यह फार्मूला बताया था जो प्राप्तांक है उसको सौ से गुड़ा करके पुड़ांक से भाग दे देते हैं टोटल परफेंटेज आ जाता है ठीक है इसमें कितना परफेंटे का प्रॉफिट है पहले तो यह जानो रहे भाईया की प्रॉफिट है कितना परफेंटेज बाद में निकालना हां अगर छोटा सा बच्चा है तो पहले वह उठके बैठना सीखता है पहले दौड़ने लगता है पहले उठके बैठना सीखता है चि मीरने चलता है तब दोर्टा है तब मार करता है समझ रहे हो है तब यह व्ट सप में जो कर रहे m ऐसको करता बाद है तो किramit कितने कर रहा थें सो का हो रहा है कि छेडा एब भी आप quéर hit भालव भी आप वारा सव रूपया में खरीदा था नौ सव रूपया में ब Tenn राहें कितने में 95 रूपया में बेच रही तो यह एप यह प्रॉफिट नहीं हूगा यहां पे लास हो रहा है जो रहा है कितने में 900 रूपय में बेच रहा है तो यह profit नहीं होगा यहां पर लॉस हो रहा है 300 का ना कितने का 300 का तो क्या करेंगे पर्फेंटेज हानी बराबर या लास बराबर लिखेंगे तो हानी कितने की हो रही 300 की गुड़े सो बटा कितने में खरीदा था बारा सो जीरो से जीरो कट गया इनको काट पीट दीजिए यह कट जाएगा क्या कि 25 को नो बता रहा भी कट जाएगा का 12 दूना 24 बारा पंचे 60 हाँ ठीक है बरी गुड़ बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे इतने सुन्दर सुन्दर बच्चे व अप लोग की मैं क्या कहूं चलो अच्छे हो चलो ठीक है 25 परसेंट आगे ना सबी को आज टाइम नहीं बित रहा है क्योंकि कोर्स खतम हो गया मैंने सोचा थोड़ा रिवीजन कर दूं तो चार टाइम बिज्च बंद करें लेकिन ये खत्में नहीं हो रहा है जिंदगी में पहली बार हुआ जब मैंने टाइम बिताने के लिए सोचा नहीं त अप जानतें बिंदू क्या है फांट वांटिज पॉइंट मैंने पढ़ा है ऑज्वी इसकी परिभासा अगर आ लिखने में को बिंदू क्या है तो क्या बताओगे यह बिन्दू बोल रहा हूं मतलब पॉलिंटर बिंदू किसी का नाम नहीं क्या है बताईये कि सोचिए और बताईए कि पीछे कुछ गड़बर तो नहीं दिख रहा है कि इधर गुमता हूं तो मैं खुद नहीं देख पाता हूं पीछे गुमता हूं तो आप लोग देख लेते हो गए को सल्या मौर रहा गौतम देखो भाईया पढ़ने आया हो ना बाबू तो पढ़ लीजिए अच्छा काम करोगे तो खुद ही नाम होगा जहां से अनंत रेखाएं खीची जा सकें उसे बिंदू कहते हैं और कोई जिसकी लंबाई नहीं होती है ठीक है असनेया अनुपम नीलम यादो किसी पैंसिल के नोक चिन को बिंदू कहते हैं नोक चिन को मतलब आपका भी भावनाय सही है जो आप कहना चाहती है लेकिन यह थोड़ा सा और अच्छे से बताना चाहिए कई तरीके से आप कह सकते हैं अगर इसे हम विज्ञान की भासा में देखें तो एक ऐसी आकरती जिसकी कोई परचाई नहीं होती जिसका कोई आप ड्रोड़े देखें dev agreement य को मतलब संवज़रो अपरचाहि नहीं क्या बोलते हैं तर से मोग समझ रहे हो बॉल नहीं पाहा है मतलब कहते ना मुहें बाहली कि निकलत नहीं बहँ श्रस्पू पर इक चोमें दिक्कत हो जाए ना भाई और आ मुहम लेकिन कस अमनों आयौत लिखात मांद बनागे 걸ूए पी राकी का कहते हैं है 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 सुन रहो हमें सभावत्रान लेकिन हम लिखने पहनدةे हुए वह पहनों कि मालुम सबरान लिखने पहने तो वही हाल ह boy उना होने पाई If Les UW कर लिजिए इसलिए। कर लेजिए जिससे यहेना कहने रहें आधा स्भावत्रान लिखना पाए तो यह बताइए तीन एक्स का स्क्वायर धन एक्स का स्क्वायर क्या इन दोनों को जोड़ा जा सकता है क्या इन दोनों को जोड़ा जा सकता है कि नहीं देखिए ये सजातिये पद है सजातिये बिजातिये मैंने बहुत अच्छे से बताया था आप लोगों को ना मताया था कि यह लोग क्लास में पढ़ते हैं कॉले पढ़ते हैं कहीं आपस साथे में काम काज करते हैं तो ऐसे दो लोग तो जो जिनकी सोच-पसंद और क्या बोलते उसे कार-इक्टिविटीमिटी गुण-पर-गुण없이 सारी चीजें मैच खाती हैं मैं फ्रेंटीब हो जाती दोस्ती हो जाती है और दोस्ती किया होती बाद में प्यार में बतल जाती है तो यह ingeample के साथ मैंने आपको basic वाली कलास में पढ़ाया था सायद अगर आपने देखा होगा तो इन्हें यहाँ पर जादा हम deeply नहीं बताने वाले हैं अगर इनके चर यानि variable sequel होते हैं और घात भी बराबर होती है तो यह सजातिय पत कहलाते हैं घात बराबर होनी चाहिए और चर भी एक जैसे होने चाहिए तो सजातिय पत कहलाते हैं तो यह घात भी बराबर है चरपद भी बराबर है इसलिए जूड़ जाएंगे और जूड़ते कौन है जूड़ते कौन है यह घात बाद सब देखने के लिए हैं जफे देखते नहीं हो नेता अभी समय सबसे अच्छा एकजामपल चुनाओं का चल रहा है उपी में एक दूस समझ रहे हो कि नहीं उनकी आपस में कभी लड़ाई नहीं होगी यह लोग आपस में साधी ब्यामें भी जाएंगे अपना इनका कभी दूस्मनी बाहर नहीं होता है इन लोग का एक गेम होता है वे हम तुम खेला जाए यह सब तो बेवकूप हैं बीच में जो जंड़ा ले इसमें इनके गुडां गुडांक जूरते हैं बस ऐसी एंट यूड़ते हैं घाथ वही लगी रहती है नहीं Karma यानी इसका पूरान क्या थीन है इसमें इसमेंट यूड़िय दिख नहीं रहा है है कि ए ताथ थीन और एक जाएगा 4 यहosition 5 0 का नी गुढांक गुढांक आपस में जुड जाते हैं कॉफिसियन जुड जाते हैं घाते वैसे लगे रहती है चर्पड वही रह जाते हैं कि फार में श्रैख्स क Намढ़ और अंपां गोडाख्स का पावर three आइश कि इसको मैं ने क्यों बताया इफ लिए बताया क्यों हैं तो बड़ी छोटी छोटी बात हैं लेकिन आपके समेस्टर सिलेबस में इससे ज्यादा बड़ा पढ़ना भी नहीं नहीं हजमनी होने वाला फिर आज मुला अलग से खाना पढ़ेगा कुछ लोग सोच रहे होंगे इतना छोटा छोटा काहे दे रहें तो इतना ही है क्योंकि पहला पहला समेस्टर है पहली पहली बार है तो इससे जादा बड़ा हो जाएक तो गड़ बड़ हो जाएगा अच्छा एक बात इमांदारी से बताना दिल से बताना कसम खा के ना बताना वैसे बताना अच्छी बात नहीं पूछने जा रहा हूं बस मैं यही पूछना चाहता हूं कि आप लोगों को क्या इसका फर्मूला याद है बताई यह याद है कि नहीं भई क्या नाम है वह हिमेश रे समिया की हितेश कुछ ऐसा कुछ कमेंट आ रहा है ऐसे ही कुछ है कि अलग है अरे वह काफी पॉपुलर है भई गाने वाने में लोग देखते हैं काफी अच्छी तरह से सिंगिंग होती है चलो के अब लोग समझे गए होंगी याद है पक्का याद है यह जैसे कहते नहीं किया थे Um करते हैं और वही बात वो क्या करता है अगले पांच लोग से पहले भी बोल चुका होता है लेकिन करता कभी नहीं कि बोल चुका होता भी है और होती भी है समझना इसमें होती ज्यादा होता है होता कम होता है तो हाँ यह फर्मूला में इस लिए दिया क्योंकि भाई इसका काम कि हो गया खतम हाँ चलते चलते एक और भी बात कर लेते हैं यह बताइए द्यान देना पागल नहीं कहते हैं पागल हो जाते हैं एक और मैं क्या बताने वाला हूं हम पांच केजी का पांच केजी का पांच केजी का पांच सो गराम कितना परतिसाथ है यह बड़ा खतरना कोईश्चन है by in 2 50 के जी का 500 गर्म कितना परसेंट आधको कहा जहीवूद नहीं दीम कर दिया वह है कि इत्रह अच्छा बात लीका था फिर भी डिलीट कर दिया कि कि एक कितना पर फेंट है स्wny और बताईए कि यह थोड़ा अलग है यह थोड़ा अलग है यह थोड़ा दोखे बाज बेवफा टाइप का जिसे बोलते हैं समझ रहो कि नहीं अब आप कहोगे यह सब बाते का है बोल रहे हो कुछ चीजें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं बताऊंगा कभी दर सुनिए पहले वह यह है कि इसका वास्तविक फेस अभी नहीं दिख रहा है इसका नहीं दिख रहा है समझ रहो ओने जैसे कोई किता नहीं मैं तुम्हाब लें चान तारे तोड़ लाऊंगा अब उच्छान तारा कभी देखा भी नहीं है खुद से छुवा तक नहीं लाएगा गहां से समझ यह मैं कहना क्या चाहता हूं आइए यह ग्राम में है यह क्या केजी में है पहले तो इनको एक ही रासी में बदलिए एक ही रासी में बदलने के बाद ही आप कुछ कर सकते हैं समझ रहे न जैसे है वैसे नहीं इनका पहले रियल फेस दिखना चाहिए एक दूसरे को आमने सामने कैसे हैं यह आईए यह पांच केजी दिख रहा था ना लेकिन यह वास्तों में पांच हजार ग्राम है और यह कितन क्यों भाई सारबजेनिक करना चाहते हो हां और जिसकी प्रेम कहानी में बताने वाला था कहीं वो सुनके सुसाइड कर लिया तो क्या होगा बताओ कहेगा अरे मेरी कहानी का तो परचार कर दिया इन्होंने अब बताओ पता चले वो दोनों पर आनी देख रहे हो कहानी तो जिन में यह हुआ है बात दोनों देख रहे हैं तो क्या होगा हमें तो जीने नहीं देंगे दोनों मिलके बताएंगे लेकिन किसी बहाने से बताएंगे कभी कि वो लोग न जान पाएं कि मैंने बता दिया आप लोगों से हां और कोई बताना नहीं अकसर वो लोग हमारी कला निकाल लेना मैंने बताया बहुत बार निकालोगे ना 500 को गुड़ा कर देना है किस से 100 से और 5000 से भाग कर देना है क्यों सही जा रहा है गलत तीन जीरो कट जाएगा क्यों भई 10 परसेंट तो आ रहा है यह सब 25 परसेंट कहां से बता रहे थे कि दस परसेंट तो आ रहा है यह 25 परसेंट कहां से बता रहे थे यह देखो का बोल रही बहुत गाली देंगे यहां सही बात है नहीं बताएंगे नहीं बताएंगे किसी की स्टोरी नहीं बताएंगे बहुत गाली देंगे सही बात है कि चुप्पे से बताएंगे कभी कलास में बीच में बता देंगे वो लोग जान नहीं पाएंगे कि कि समझ में ना देखिए सही भी है यह दस पर फेंट ही आएगा आप पांच हजार का दस पर फेंट निकालो पांसो यह आएगा भई या फिर तुम ऐसे लेलो मोटा मोटा पांच सो को दस से गुड़ा करो तभी तो पांच हजार आएगा ना ठीक है यह बताईए तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या कितनी होगी तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी गौतम जी ठीक है बहुत अच्छा है बहुत बहुत बधाई आपको कि आपने पहले बताया था लेकिन भया हो नाम के चक्कर में न पढ़ा करिये एक्चुली न हमको दिखाई थोड़ा कम पढ़ता है क्योंकि हमें दो तरफ एक साथ देखना पढ़ता है तो एक तरफ ही देख पाएंगे ना एक बार में अच्छा आप लोग बताईए पहाड़ा याद है आप सभी को टेबल याद है नाइन्टीन सेवंजा कितना होगा इस मिरी अन्हीं सभी 3 एक कितना होगा ये पहाड़े यी मुझ इस तरह से आद होने चेहिए क्योंकि जब हम लोग कल्कुलेशन करते हैं तो हम लोग गुड़ा भाग करने लगते हैं दिमाग में रहना चाहिए खोपड़ी में 19 सत्य कितना होगा इसमें से उमीद है कि अधिकांस लोग को नहीं पता होगा तो मुझे भी नहीं याद रहता था पहले लेकिन अब पढ़ाते पढ़ाते ना अभ्यास हो गया ठीक है 133 बहुत अच्छे बेरी गुड उर्वर्शी बर्मा भाई इनका कमेंट तो आज पहले दिन आ रहा है इन्होंने दो-चार दिन कलास देखा उसके बाद ये मंगल गरा चली गई थी तो चला जाए फिर बंद करा जाए अभी तो बहुत कुछ बचा है भाईया बंद काहे से करोगे यह बताए रोमन संख्या रोमन संख्या यल कैप्टल यल यह किसका मान है यह किसका मान है यानि कि दसंख्या पधती में इसका बैलू कितना होगा जैसे इसका वी का पाँच होता है वैसे यल का कितना होगा कितना होगा भाई बोलो ना गौतम जी आपके यह तो मैं आपके नाम का कल से बोर्ड लगा यहां पर जो भी देखेगा तुम्हें को नाम बोलेगा इसमें सबसे पहला जबाब अगर किसी ने दिया है तो उनका नाम है अंकित पंडे बहुत अच्छे अंकित जी बेरी गुड बेरी गुड अभी गौतम सच्व तर्मबाद में रोएंगे मेरा नाम तर नाई बोले थीक है लिला प्रोमन संख्या में अगर हम आगे बात करें तो उस्को रोमन संख्या में कैसे लिखेंगे किसे लिखेंगे बताएए किस से लिखेंगे नहीं, इंसल्ट की बात नहीं मैं ऐसे बोला कि हाँ कम से कम जागते रहें आप लोग सोय नहीं और आप लोग कलास को जब लाइब रहे तभी देखा करें बाद में मैं कलास देखने ने दूँगा, कल से हटा दूँगा जब लाइब में पढ़ाता हूं आप लोग आया करिए टाइम निकाल के आई यह मैं अपना सब कुछ छोड़ चाड़ के आया हूं पढ़ाने आप लोग भी छोड़ दो कुछ दिर के लिए फिर चले जाना उसी में चलो तो यह 35 36 इसको रोमन अंक में कैसे लिखेंगे इसको रोमन अंक में कैसे लिखेंगे बोलिये जल्दी करिए देखिए अभ्यास प्रसने में मुझे लग रहा मजा आ रही है क्योंकि संख्या बढ़ रही है जैसे जैसे रात बीत रही वैसे वैसे संख्या बढ़ रही है क्या बात है बह अगर मैं रोमनंक में ये पचास को ऐसे इसमाल यल से लिखू तो क्या ये सही है क्या ये सही है हाँ या नहीं बोलिये कि यस या नो कि आमिर प्रियंकठा को रेखा आयूसी काय को मुझ बना रही हो अब आज काफी लेट में जा रही है अब वीडियो थोड़ा सा आगे भगा लीजिए सही हो जाएगा मुझे लग रहा है थोड़ा फंस रहा होगा और देखे इसके सपोर्ट में कितने लोग है आनूपा मौट्रा ने कहा नहीं दीप का नहीं नहीं अरे कौन हां बोल रहा है पंकज इपंकजवा देखा सुदरा नई अभी एक बार में बोला तो प्र कहेंगे कि हमको ऐसे काय बोलते हैं सब नहीं बोल रहें औरे कम से कम देखी देखा बॉल दो नहीं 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 Bis तो वैसे यहां पर है क्योंकि यह आंसर जो है गलत है रोमन अंक में कभी भी इसमाल लेटर नहीं लिखा जाता है हमेशा क्याप्टर लेटर ही लिखा जाता है समझ रहे हैं न हमेशा क्रेटर लिखा जाता है इसमाल लेटर में लिखा हुआ रोमा नंग गलत माना जाता है तो एक और बताइए A और B यह अंडरूट थार्टी सेबन है यह अंडरूट थार्टी सिक्स है इसमें से कौन रेशनल नंबर है यानि पर्मिय संख्या है इसमें कौन रेशनल नंबर है यानि पर्मिय संख्या है A या B सोबित कुमार निवेदन है धैर बना के रखिए सब्र बना के रखिए और कलास देख लीजिए प्रिया कुमारी कह रही एइ पंकज कह रहे हैं बी प्रिया कुमारी अभी तुम ही बात कर रहीती न तब ही तुमारी बुद्धि उधर चली गई है तुमारे गलत बाकि सब कई है प्रियंकग छा कुर गौतम पतेल चांदनी हाट Harm सौरफ और सुमित माली नेहा गुपता रचना पूर्णिमा दुबेदी वन्सिका ठीक है भाई आओ मैंने बताया था कि कोई भी नंबर रेफनल नंबर होगी पहले तो उसका वास्तविक फेस देखेंगे चेहरा अगर धांक रखा है तो पहले खोल के देखेंगे वह यह कौन स्मझेट स्यूख समझ कंप तेखेंगे करेंगी वर एफनल नंबर या नहीं है कैसे चेहरा खोलने का मतलब क्या है इस पर भर्मूल लगा अभी हम इस पर कुछ भी नहीं कह सकते यह आधे कि नहीं यह यह पर्मिय है या नहीं पहले उसको वर्गमूल निकालने की कोशिस कर तब एकदम जब क्लियर सिगनल मिलेगा तब बोलेंगे यह रेफनल है कि नहीं है तो भाईया हो इसमें से तो वर्गमूल का चिन हटेगा नहीं इसमें से चिन हटेगा नहीं क्योंकि इसका completely वर्गमूल नहीं निकल सकता है निकलेगा जोड़ जबर जस्ति करने से वो भी दसामलों में आएगा समझ रहे हो ना पॉइंट में आएगा completely पूड़ वर्ग संख्या वो है नहीं इसका निकल जाएगा 6 आएगा कितना आएगा 6 आएगा तो यह बी वाला क्या है रेफनल नंबर होगी यह रेफनल होगी यह वाला क्या है रेफनल कि समझ में आया ना कि आया ना समझ में यह बताईए समझिए जैसे हमने तीफ लिखा तो तीज को हम ऐसे लिख सकते हैं तीन बार एक्स एक्स तो क्या चालिस को हम चार बार एक्स एक्स लिख सकते हैं यास या नो और अगर नो तो क्यूं बोलिए यास या नो और अगर नो तो क्यूं सौरव सुप्रिया एवाई मज़ा नले तुलोगा कोशिश करिए और बताइए नहीं तुम बताता हूं इसमें सिर्फ अभ्यास प्रस्न होंगे बहुत सारे कुश्चन होंगे आप भ्यास के लिए ठीक है आसीता का अंसर आ गया प्रियंका कभी आ गया सानिया चलमा और वर्षी बर्माव वंसिका उस्वाह महिरा आप लोग देखिए परसंटेज के चिन्न के साथ बताइए तभी अच्छा है एक कुश्चन और है साथ बताइप पच्चीज को परसंटेज में बदलिए यह आप लोग सभी जानते हैं है ना सब को पता है इसमें कुछ नया तो है नहीं यह आप लोग कर लेंगे मैंने पढ़ाया भी है आप लोगों ने पढ़ा भी है तो सब्सक्राइब कर लेंगे कि चल यह ठीक है कि मैं एक बार बता देता हूं थोड़ा सा फिर आगे बढ़ूंगा कि साथियों इसमें दसंब्लों लगा है पहले दसंब्लों हटाएंगे तो दो अंक पर दसंब्लों है नीचे वन के बाद दो जीरो बढ़ जाएगा यानि 25 अपान 100 आ जाएगा अब इसे पर्सेंटेज में बदलना है मने बताया था कि जब भी पर्सेंटेज में बदलते हैं तब उसे 100 से गुड़ा जरूर करते हैं वही पर्सेंटेज में आंसर होता है इसे 100 से मल्टीपल करेंगे 25 बटा 100 को 100 से गुड़ा करेंगे अब य ठीक है रचना नेहा कुमारी सुप्रिया अकांचा गंगवार चांदनी वंसिका कुस्वाहा माहिरा आदित्य धारिया चलिए सभी साथी कलास को लाइक जरूर करें आप बहुत से कंडिडेट कमेंट नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं और जो सब्सक्राइब नहीं करा है उसे कमेंट करने से रोक दिया गया है ठीक है तो आप लोग सब्सक्राइब करके रख कर देंगे 25 से कड़ जाएगा पचीश चोकर सो साथ का दो में यह चार में गुड़ा हुआ थाइस परसेंट क्लियर कि इनको भी आप लोग करके बता दीजिये कितना आएगा इसलपी केसर वानीची बताइए कितना आएगा को कोशिस करके बताइए कितना आएगा कि इनको आप लोग कर लीजिये अगा ठीक है कि इसक्रीन साथ ले लिया करिए जिससे कि आपको मेहनत ना करना पड़े बाद में आयूसी राजपूत जी गुड़ इबनिंग लेकिन क्लास का टाइम आप सायद नहीं जानती है तो रात के दस बज़े से है और टाइम से आया करें हां ध्यान से सुनिए ध्यान से सुनिए दो केजी का पंदरा सो गराम कितना परतिसत है कितना परतिसत है देखिए परिक्षा में कुश्चन पूछा जा सकता है और आप लोग बियोस हो सकते हैं इसमें समझ रहे हों बताओ कितना पर्फेंट है अरे वह सिल्पी कोई दूसरा था आप सिल्पा है मुझे मालूम है चलिए आप टेंसन मत लीजिए एक नाम के यहां कई महातमाय जुड़ते हैं मतलब महानातमाय तो उनी में से किसी को बोल दिया जाता है कितना है देखिए इसमें सिंपल सा है साथियों एक केजी में दिया गया है एक ग्राम में दिया गया है पहला नंबर तो इन्हें एक ही रासी में करेंगे और एक रासी पर्षेजी में होने के बाद हम इने कुछ भी कर सकते हैं कि आई यहां पर हल करते हैं कि दो केजी बराबर दो हजार ग्राम कि यह आप सबको पता है और यह पंदरा सो ग्राम अल्रेडी दिया है कि द्मर्ष रोदबन आरा करते हैं आर्शन्टेज में करने के लिए धित्रिशelim हिए वीविए जो तॉसर हो वंधिट करें यही मैंने जिकतना होता है तोटल उससे भाग करते हैं हो यहीं करते हैं ना भाय और क्यांत एक जीरो दूसर के फिइसाओ ती फरका तीफरके ती तरका दूर्से काट देंगे 75 आएगा ठीक है यानि कितना परसेंट है 75 परफेंट है समझ रहे हो ना अगर आपके पास दो किलो लड्डू है बुंदी वाला और आपने बड़े प्यार मोहबत में अपनी फ्रेंड को डेढ़ किलो दे दिया कितना देढ़ किलो कितना था दिया उसको 75 परफेंट दे दिया कितना दे दिया पचातर परसेंट जैसे अगर आपके पास 2000 रुपईया है और कोई बोले कि मुझे इसका 75 परसेंट दे दो होता नहीं लोग कहते हैं अपनी कमाही का अपने जेव खर्चा का फट फलाना फलाना परफेंट हुआ दे दिया तो समझ रहे हो कि नहीं अगर कोई कहें कि अपनी जेव में जो 2000 रुपई रखे उसका 75 परसेंट हमें दे दो तो इसका मदलब 15 रुपई दे दो लेकिन यह इतना आफान कहां है इस ऐसे यह तो मैंने कर लिया ठीक है अगर यहां पर छोटा सा बदलाव कर दिया जाए 1000 कजी तो कितना परसेंट हो जाएगा अब बताइए कितना परसेंट हो जाएगा जरा सोचिए बताइए बोलिये फटफट बोलिये पहले नमबर तो यहां पर बुद्धी नाम का चीज लगाना ही नहीं है बीना दिमाग के बता देना है कोपड़ी बंद करके स्वीच आफ करके देखे यह 2000 हो जार है आपको पता है यह 1000 गराम है मतलब 2 किलो का एक किलो कितना परसेंट है आधा है 50 परसेंट है कितना है 50 परसेंट है ना हुआ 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 है आई उसी है सबसे पहला जवाब बहुत अच्छे दिपेंद्र आसिता प्रिया ठाकुर सुप्रिया बेरी गुड़ आप लोग कोशिस कर रहें इसका मतलब ठीक है अब बताईए इमांदारी से बताना बिल्कुल है पूरी इमांदारी के साथ है कि सबसे चोटी भाज्य संख्या क्या है सबसे चोटी भाज्य संख्या क्या है बोलिए क्या है जैसे कुश्चन है तीन जीरो जीरो वन और फॉर इसका गुड़ा करेंगे तो कितना आएगा कितना आएगा कोशिस करते रहिए फटा फट्रा ही करते रहिए कोई दिक्कत नहीं चलिए ठीक है साथियों बहुत अच्छे तो क्या करना था मैंने जो आंसर पूछा था सबसे चोटी भाज्य संख्या उसका आंसर फोर है सबसे चोटी कंपोजिट नंबर क्या है फोर है सबसे चोटी अभाज्य संख्या क्या है सबसे चोटी अभाज्य संख्या क्या है तो दो है ठीक है याद रखना हम लोग कर रहे हैं अभ्यास प्रफन यहां पर जादा फिजादा प्रफन करना है कोईश्चन करना है इनका अंसर कितना आएगा कोई बताया आसिता भाई ये हिंदी वाली गिंती समझ में कमाती है देखिए इसमें सिंपल सहा मैं आपको ये सिखाना चाहता हूं कि दसमलों को भूल जाईए पूरानी यादों को भूल के नए यादों में जीना शुरू कर दीजिए आईए कैसे इन सबका गुड़ा कर लिजिए दसमलों नहीं लगाना कहीं भी तो तीन चोग बारा आएगा ना इनको ऐसे लिख दीजिए अब यहाँ पर तीन अंक पर दसमलों था यहाँ पर एक अंक पर दसमलों था तोटल चार अंक पर दसमलों लगेगा फोर डिजिट पर पॉइंट लगेगा सही बोल रहा हूं हां मैं गलत कब बोलता हूं तो यहां पर दो अंख है तो दो अंख और बना लेंगे ये समझ रहे हो इसके आगे एक्ठी सुनना लगा देते हैं वह इसे फोकट में यह जो लोग 5 पन जीरो लगा दे रहे नहीं है यह समझ गए ना बैया चलो यह बताइए रिचा ने अब को रिचा का है रचना ले लो इसमें कोई जुड़ा है सायद मुझे लग रहा है रचना गई मार्केट मतलब बजार ठीक है इन्होंने वहां से हल्दी खरीदा बुरा नहीं मानना देखिए हम लोग सभी लोग मार्केट जाते हैं नहीं गरियाने लगो गरियाना नहीं रचना मार्केट गई चार रूपए 75 पैसे की हल्दी खरीदा ठीक है पांच रूपए का नमक खरीदा अब यह मत पूछना कौन सा नमक था कुश्चन समझना धनिया खरीद लिया साड़े तीन रूपए का अब बताना पहले फाइनल में धनिया खरीदा साड़े तीन रूपए का और शोला रूपए 55 का तेल ले लिया क्योंकि तेल सबसे महेंगा है शोला रूपए 55 क्या ले लिया तेल और अगर और अगर रचना 50 रूपए लेके मार्केट गई थी तो यह बताओ कितना रूपए इमांदारी से लवटाक लेके आएगी इमांदारी से ऐसा नहीं है कि होता नहीं कुछ मार्केट जाते हैं घर से पैसा ले करके तो कुछ कितना रूपए लेके आएगी भाई लुटा के बोलो कि देखे यह आपको आना चाहिए क्योंकि आप लोग पढ़े भले ना लेकिन दुकान उकान पर जाना पढ़ता है पढ़े लिखे हैं शकल से लगता है कि आप पढ़े लिखे हैं दुकांदार कहता है जोड़ लेकिन पगल लागत भाई तो इसलिए आपको जोड़ना घटाना आना चाहिए पंकज बता रहें कि साड़े एकाइस रुपया बचेगा सुप्रिया बता रहें कि बीस रुपया पचीस पईसा बचेगा कमाल के हो बैग जितने लोग उतना अंसर सब का अलग अलग सब का अ यहीं पर जोड़ो ना लाइट लाश्ट का डिजिट जोड़िये पांच है तो पांच हो जाएगा ठीक है साथ पांच बारा बारा पांच सतरह हां फिलाया एक हासिल कितना एक इनके आगे सुनना लगा लो ठीक है अब छै एक साथ साथ दस पांच पंदरा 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 चार उननईस हासिल लाया एक op 51 शॉस्यां कितना वा था वनात्यू पया पंचत्त्तर पईसां कर्च्छा हुआ था हरो है तो कितना खर्चा हुआ था हूआ पचास रुपया था इसमें से वन तीस पचातर गटा लीजिए जो लोग नहीं घटा पा रहे हैं उनी का गड़बड हो रहा है हुँ आयले डी नहीं किया है हम कर रहे हैं तो यह कितना हो गया 25 कि बचास किसी कुषिए गटालो चुपै से आ गया ना कितना चार में से दो गया है 21 55 सा है 21 रुपया 25 पैसा पाइशी ऑट है किई शीरोपैसे 65 पैसा उसमें मिला तब तीस रुपाया हो गया और गड़बड़ हो रहाय इसका कि अगर यह 25 पैसाम इसको दे दें तो यह 30 हो गया यह 20 सिदा फिदा ठीक है अब 25 पैसा कौन-कौन देखा है इसमें बोलिये यस 25 पैसा का चार्ट टॉफी मिलती थी हम लोग के जमाने में हम लोग ऐसे देखने में छोटे लग रहे हैं असी साल के हो गए समझ रहो कि नहीं 16 कंचा मिलता था कब जब हम लोग कच्छा पैन के उगारे घूमत रहें तब इतना याद है बस और बाकी कुछ नहीं याद है पहले का जानते हैं आप लोग इसका मतलब आप लोग भी 75 के हो गए हैं चलिए ठीक है कुछ लोग नए नभीले जो होंगे उन्हें मालूम होगा यानि हम लोगों ने बहुत कुछ देख लिया अपनी जिन्दगी में अब कुछ नहीं बचा है है ना 25 पैसा की मिलने माली चीज आज 25 रूपय हम मिल रही है क्यों कि काफी बड़ोत्तरी हुई है काफी चीजें बढ़ी है ना हाँ चार आना कि तो आगे बढ़ते हैं अभी क्या क्या कर रहे थे हम लोग कोईश्चन कर रहे थे मार्केट वाला कि एक कोईश्चन और बताइए 10 सेंटीमीटर में कितना एमेल सेंटीमीटर में कितना मिलीमीटर एमेल तो रहा कर बड़े एमेयम बताइए कितना 10 सेंटीमीटर में कितना मिलीमीटर और एक लीटर में कितना डेका लीटर यह डेका हेक्टा पढ़ाया हूँ मैं बहुत अच्छे से पढ़ाया हूँना सो निचा बलाग जी राम राम गोटभी लड़कावच थी कहा है मौझमाहे सब नहां चला डस सेंटी मीटर में कितना मिली मीटर देखे इमें मनें पढ़ाया था ना मिली सेंटी डेशी मीटर डेका हेक्टो किलो मीटर न तो मिली सेंटी यानी उसके ग्रोड आप और हमें क्या करना है उपर को जाना है यानि क्या होगा ट्यन होगा न होगा एक सेंटी मीटर में दस मिली मीटर होगा तो दस है तो क्या हो जाएगा सो हो जाएगा न कौनों एक हजार बता रहा है कौनों दूई हजार बता रहा है धन नहों प्रभू आया कहां से तू लोग च समझ लीजिए यह चीज़ें आपको याद रहनी चाहिए देखिए यह चीज मैं आपको बताया हूं कि आप इसे याद कर लीजिए मिली सेंटी मिली सेंटी डेसी मीटर डेका एक्टो किलो यह बताया हूंना साथ होगा नहीं है तो दस से गुड़ा करते हैं जितना इस्टेप बढ़ते हैं तो यह जश्ट बगल में ही है पड़ोस ही है तो दस से गुड़ा करेंगे यानि हम कह सकते हैं सेंटी मीटर इकवल 10 यम्यम इफलेत 10 cm इकवल 10 ंट्य। इकवल 100 यम्यम यह कवनों हजार बता रहें कवनों दुई हजार बता रहें पता नहीं कहां कहां जा रहें सुप्रिया समझ में आ रहा है फरानांसारी फिचा खान अमित कुमार प्रिया कुमारी प्रियंका ठाकुर प्रिया तिरपाठी सब को समझ में आ आ रहा है न पी-क-ए-न आपको भी आ रहा न भया कूई ना फ़क्षिक alarm आ पको तो आई रहा होग़ा कि आई उसी आप नए नहीं है योगेन सिंग वाली आइडी है अच्छी बात है कोई भी है मुझे नहीं पता कौन है आप बस आप है मुझे इसी से काफी तफल्ली है कि चलिए अगला बताइए नीचे वाला जो मैंने एक दूसरा वाला पूछा है उसका भी जबाब दे दीजिए आप लोगो कोसिस कर लीजिए कि मुझे लगता है ज्यादा देर नहीं पढ़ाना चाहिए ना रिवीजन ही तो हो रहा है कर लीजिए का चलिए अब इसको यह थोड़ा कठिन भी यह बताना पड़ता है हटाईए जाने दीजिए मजेदार मजेदार करते हैं मज़ा जहां आती है इसमे समय मज़द rap लोग कपड़ोगे भाग जाओके किज़ देर में अभी चलो क्बड़त यह बता भाई यक्श व्य यक्स का इसकोएट और वन अपान यक्स का इसकोएट इनका multiple करेंगे तो कितना एगा कितना आएगा अरचना गुपता आएगा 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 कितना आएगा इसको कोशिस करके बताईए एक किलोमीटर में कितना मिलीमीटर सबसे बड़ा यहीं होगा न सबसे पहला अंसर आया है फीजा खान का साना कभी आ यदिपेंदर कभी आ गया वन्सी का कुश्वाहा और सुप्रियात लिपाथी अभी इंके मूँ में पाने कुछ लल चारही देख देख पटा नहीं का मिल रहे चलिए इसमें x का स्कॉयर से x का स्कॉयर कंसिल हो जाएगा क्योंकि ये निच्चे उपर है और निच्चे उपर रहते हैं तो ये हो जाता है यक्स y का multiple हो जाएगा या answer हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ें अगला ध्यान दीजिये एक और बताईए ये बताओ भाया कि तीन यक्स का स्क्वाइर वाई जड अगर इसे हम यक्स वाई जड से डिबाइड कर दें तो कितना आएगा बताएए रस्कुल्ला मिल रहा है अच्छा है कितना आएगा बोलिए इससे इसको क्या करेंगे भाग करेंगे ये मैंने आपको बहुत पहले बताया है देखो भाई सिम्पल सी बात है ये सभी एक एक घात के साथ है इनमें जिनकी जिनकी एक घात है वो खतम हो जाएंगे और ये बचेंगे तो बचेंगे तीन अक्स कितना बचेगा थिरी अक्स बचेगा रचना साख्या अकंछा गंगवार वंसी का परजापती और वंसी का कुसवाहा अर्चना गुपता ठीक है बहुत अच्छे बेरी गूड क्रिफना सिंग शिवानी उपध्याय आयूसी गुचें पांदरा केकुल कितने अपवर्तक हैं कितने अपवर्तक हैं यह बोलिये बस पांच है या साथ हैं या तीन है या 2 तो यह तो सब्सक्राइब और संख्या 30 के एक रड़ा अगला को रोव संख्या 30 के कितने संभOW को भआने गाली 9 इस मल्टीपल बताए यह सब्सक्राइव बताना है अधार बस आपको आंसर नहीं बताना है कौन-कौन है वो नहीं मतलब है समझ एह ना जैसे कहा जाय की बताई़ मोहित के कितने फ्रेंड हैं हे तो आपको बतादेने 15 यह नहीं बताना कौन-कौन है रोहितवा है अन्शुवा है फलनम contract नाम नाम नहीं बताना समझ रहे हो ना जैसे का जाए कि सुप्रिया की कितनी सहलिया है तो बता दीजी एक्सा कई बस इतना ही तो करना है नाम नहीं बताना है कि संभाव गुलज कि अधिक है आई यह देखते हैं कि प्राइए करते हैं कि इसके अपवर्तक बताना है ना देखो पहले तो वन हो जायागा मैं लिखी देता हूं वन थ्री फाइब अ बस चारी तो है कितने हैं चार ना कि तीन सो के कितने संभाव गुलज है देखे इसके कौन कौन से संभाव गुलज हो सकते हैं समझ यह जैसे तीस को हम ऐसा लिख सकते हैं वान इंटू थार्टी अब बार बार तीफ नहीं लिखूंगा यह लिख सकते हैं दस गुड़ा तीन लिख सकते हैं तीन गुड़ा दफ लिख सकते हैं समझते जाना पांच गुड़ा छे लिख सकते हैं छे गुड़ा पांच लिख सकते हैं तीन दुना छे पंचे तीस यह भी लिख सकते हैं ऐसे ऐ पलटके उठक पटक के सब करके चेक करना है तब निकालना है कितने होंगे कि समझ में आया ना हां और क्या-क्या पॉसिबल है इन में क्यों भाई कि पांच गुड़े दो गुड़ा तीन यह भी तो पॉसिबल है अब आयों ऐसे से आप ट्राइक लिजिए गठीक बहुत सारे हो गया जितने होगे ट्राइक लिजिए गा यह अंसर कि ठीक है समझ में आरा है ना नहीं बाद में मत पढ़ा करिए कुछ लोग कह रहे हैं कि हम यहां पर आइसे मजे ले लेते हैं बाद में पढ़ते हैं टाइम बेस्ट मत करिए क्योंकि करोड़ों रूपए खर्चा करके भी आप पांच मिनट का समय नहीं खरीच सकते हैं और कैदे गुरु जी ज्ञान की बाद तब बड़ी बड़ी देते हो लेकिन कितना टाइम खुद बरबाद करते हो सोचो तो ग्यान देना आसान है लेकिन खुद को उसमें रखना उतना आसान नहीं है इसलिए टाइम बचाईए लेकिन हाँ तो कोण पर चलते हैं क्या तिरभूज पर चलें तिरभूज में चलें एक क्वेश्चन बता दीजिए इसमें से कुछ लोग हैं उसी तरह के आप ही लोगों से है क्वेश्चन थोड़ा सा अरवजा टाइप का है बीस अठाइस 35105 चला भाई यह बतावा कि अधिस एक सो पांच है सबहिं लोग मिलके एक है लासा बताओ का बतावा यह पटाफ़ट यह हमारी आवदी भाण साय मेरे हां की और हो का हाल बाह यह बाह नहीं स्वरी अगर बाह लगा दिया तो पिर भी आरी का बोच्पुरिया और हो का हाल चाला है ठीक था कहां पढ हाई लिखाई सही चलतिया एक नहीं है और है तो लोग कमेंट में खुब बतिया आता न है मतलब बातचीत करता है चलिए करके बताइए एक बार 97 तो नहीं आएगा 97 तो नहीं आएगा अच्छा कितने लोग समझे ये लेंगो जो मैं भी बोला आप लोग को समझ में आ रही थी ना कि हम का बोल रहे है इनका LCM आप लोग कर लीजिए फटफट 420 आएगा कितना आएगा 420 आएगा या आप लोग कुछ गड़बड कर रहे हो चार सुबीज आएगा अरे बोलने को हर कोई ऐसे बोलता अपने घर में जहां रहता वहां पर यह तो घर से बाएरे निकलता है तब तेरे का मेरे का करता है है अह engagement जैसे होता नहीं कुछ नहीं नहीं बच्चे हैं जो सुरू सुरू में साहर जाते हैं पढ़ने तो लवट के घर जाते हैं तो अपने साथी लोग से रहा गाउवाले से इसे बोलते हैं है हम तो भूडियंपढ़ते हैं हां देरे चला गए मार्त अंग्रेज होई गए मतलब आप बोलोगे हिंदी लेकिन लोग का बोलेंगे अंग्रेज होई गए यह हम लोग का है कि सोच समझा जो भी है बताइए इसको मत हटाइए चलिए अब कुछ और बताइए आप लोग एक से लेकर बीस तक कितनी अभाज्य संख्याएं हैं सुरी भाज्य हैं वन से ट्वंटी तक कितनी अभाज्य संख्याएं हैं कौन कौन है कि वन से ट्वंटी तक कितनी अभाज्य संख्याएं हैं मतलब जो सिंगल सिंगल हैं डबल नहीं है अब इसमें से भी कुछ लोग सिंगल हैं कुछ लोग डबल हैं और कुछ लोग तो तिरपल चौपल होंगे बाई बगवान जाने आईए चलिए बात करते हैं अभाज्य का मतलब क्या है यानि जो नंबर खुद से और एक से इन दोनों को छोड़कर और किसी से विभाज्य ना हो वो क्या होता है वो अभाज्य होती है प्राइम फैक्टर होते हैं एक तरह से ये लोग वफादार जोड़े होते हैं वफादार प्रेमी जोड़े होते हैं समझ रहे हो ना जो सिर्फ दो ही रहते हैं उनका रिलेशन दो ही में रहता है मतलब तुम मेरे मैं तुम्हरे बस और नहीं और जो भ अभाज जे अभाज जे की बात करें एक दो नंबर ले के तो देखो अगर मैंने Seven ले लिए ना उर सेणंके वन और unto डोत करने दोरह ना इनका वन भी है थ्री ईनाइन भी है और इनके एक खतरनाक गुरू है इनको ले लिया अगर 12 को तो इनके उनसे भी ज्यादा है यानि इसका फाइक्टर 1 भी है 2 भी है 3 भी है 4 भी है 6 भी है 12 भी है देख रहो किता है 6 तो यह क्या है यह भाज्य संख्याएं हैं composite number है यह अभाज्य है हिरे समझ में आना है था एसाइं बोले हैं बेखो जो लोग हर दम हसने इस पर長ड़ मोसे क्योंकि उनलोग मालूम है सब यह बोला किसको जारा है 2 है कि केटन है भी चलिए चपर आने मानी अगप दादेरा आगे अगए अब इनमें अगर हम अभाज्य की बात करें तो वन तो ना भाज्य है ना भाज्य है यह सादू संत्र इसमें नहीं आता है 2 से स्टार्ट होता है 2 3 4 नहीं होगा 5 7 9 नहीं होगा 8 9 10 नहीं होगा 11 13 14 15 नहीं होगा 16 नहीं होगा 17 और 19 तार बीतने किक इंडि र merry जो कि मैने का नहीं हिप रहें वो लोग में अइसे जते हैं तो योटिया आजाती आजाते ंतो जूत सकी इसे कर लेक्साइन है तक मस्थार हो यह एक चल ये आगे के बढ़ें अब मैं किसी को नहीं बोला मैं ऐसे ही बोला आप जो था वो समझ गया अंदर अंदर गरिया दिया लेकिन तेस्ट नहीं गरिया आया बस इतनी सी अच्छी बात है कि कि एक से बीस तक की सभी आप लोग अभाजी तो जाना गएं इस तरह से आप भाजये संख्याओं भी निकाल सकते हो आप भाजय भी ऐसे ही निकाल सकते हो भाजकता नियम मैंने पढ़ाया है ना दीबिज बिल्टी रूल पढ़ाया है ना सुनिए रुक जबाई एक मिनिट क्या ये संख्या तीन से कंपलिटली डिवाइड है या नहीं बोलिए क्या ये संख्या तीन से कंपलिटली डिवाइड है या नहीं क्योंकि मैंने विभाजिता नियम बताया था मैंने आपको डिविज बिल्टी रूल पढ़ाया है आप लोगों ने पढ़ा है बताये यास या नो और अगर विभाजित है तो भाजक कितना आएगा वो सुरी भागफल कितना आएगा भागफल कितना आएगा बताना जरा बताना बही चलो कोशिस करते रहिए फटा-फट कोई बोल रहा है सिल्पा के सर्वानी अंसिका आसिता पंकज दिपेंद्र सिवानी फिजाखान इस्टेटस फार यू चान्नी उर्वर्सी ठीक है आप लोग कोशिस कर रहें अच्छी बात है अगर आप लोगोंने बेसिक मैत पढ़ा होगा रात के नो बजे वाली तो मैंने पढ़ाया था कि ये दि संख्या के अंकों का योगफल तीन से कंपलेटली डिवाइड है तो ये संख्या तीन से पूरी तरह से विभाजि है ठीक है कुछ एकाद दुठी और बता दीजिए आप लोग को एकाद दो और बता दीजिए चोटा सा कुश्चन है एक सरकल है ब्रित है इसकी तरिज्या चौदा फेंटी मीटर है कि नहीं चौदा तो ज्यादा हो जाएगा क्यों जादा हो जाएगा का नाएं 14 फेंटी मीटर ठीक है तो इसकी परिदी बताइए कितना होगा सर्कम्फरेंस कि बताइए कितना आएगा सोचिये मैंने सब पढ़ाया अगर आपने पढ़ा होगा न तो ये सब अभी जल्दी में पढ़ाया कली पढ़ाया परसो कितना आएगा इमांदारी से बताइए इसकी परिधी कितनी आएगी कौन बता रहा भई पी के यन पी के यन ठीक है कोशिस कर लिजिए टू पाई आर इसका परिधी बराबर फर्मूला होता आप सब को मालूम है पाई कमान 22 बटा साथ रखो आर कमान 14 रख दो भईया कट गया यह एटी एट आएगा सेंटीमीटर लगाना नहीं भूलना नहीं तो गलत हो जाएगा ठीक है समझ में आवात आना भई चल आइधर आओ फिर आये बताईए इमांदारी से बताईए अगर मैंने एक एंगल खीचा मतलब कोड इसको मैंने आई से खीचा इसे आई से खीचा इसे बताईए यह नब्बे से बड़ा है या छोटा है देखके बताईए अगर मैंने इस पर एक एंगल खीचा यहां पर एक कोड बन रहा है तो नब्बे से जादा है कम है जूका है यह से जादा है यह कम है अचुकि यहां पर तो कोड गरा खीचना सिखा नहीं सकते हैं बोर्ड में उसके लिए कॉपी में करना पड़ेगा वैसे मैं पिछली बार सिखाया था अब की बार भी बता दूंगा दीपेंद्र सुप्रिया सिवानी अर्बिंद यहनि आप लोग पढ़े लिखे लिखे प पार gay No कि मुझे लग रहा है कि आज मैंने यहीं बिताया इसमें नहीं लेकिन कुष्ट से के ओband टार के हो घए एक मिया नेक हो गए ना आप लुग ब्रित के कोई दो गुंड बता सकते हैं सरकल की कोई दो प्रपर्टी बताईए कोई दो गुण बताईए जिससे लगे कि हाँ ये सरकल ही है कि समझ रहा है जैसे हैं हम कए हमारे कोई दो गुण बताओ तो आप किसी से बताओगे हाँ एक ऐसे इंसान को जानते हैं जो PVR स्टड़ी में पढ़ाते हैं दूसरा मैद पढ़ाते हैं लेकिन एक और खतरनाक गुण है कि सारी जीमेदारियां भी हमें इक समालना पड़ता है इसको आप लोग ने जानते हों पचास को रोमनंक में यल से लिखते हैं तो इसे पचास धन पांच लिख सकते हैं इसका यल और इसका वी यानि हम कह सकते हैं एल वी कुछा दूराफ नहीं लग रहा है चलो कुछ लोग समझे होंगे कुछ लोग कन्फ्यूज में होंगे अब यह बताईए कि साथ और यह चालिस इन दोनों के रोमनंक में एक रिलेशन होता है बता हुआ कौन सा रिलेशन है यह दूसरे के बुगा फुपा लगते हैं का यह फटाफट बढ़ते हैं चलो फटाफट अब दूसरा एक और बताओ एक और भी कुछिश्टन है अंडरूट आठ अंडरूट पचीस और अंडरूट एक सो बीस इन तीनों में कौन रेफनल नंबर है कौन परमिय संख्या है राखी सिंग बताये राजेस इन तीनों में कौन की inersonal नंबर है बोलिए मैं बोल रहा हूं बता रहा हूं टेंसर मदलीजीए Оगे अगर आपको पढ़ना है इनका सारा बेसिक नियन तो आप जा करके पीछिए करदा दिया उन्को पढ ली जिए कि पढ ली जिए सब पढ़ाया हूं जैसे 30 से हम 40 की और अगर आगे बढ़ते हैं, 30 से जब हम 40 की और बढ़ते हैं, यह को नो XX बता रहा है और LX? गलत है, यह XX नहीं होगा, गलत है, क्या होगा? देखो LX चुकि जो 60 है न भाई देखो समझो 60 को 50 प्लस जा रहा न ये 50 प्लस है न और ये 50 माइनस है यानि ये 50 से ज़्यादा है ये 50 से कम है तो 50 का संकेत यल होता है न यल फार लायन सेर तो ये यल पहले इसमें रहेगा ठीक है क्लियर और यक्स बाद में रहेगा इसमें क्या है 50 से कम है तो ये उल्टा हो जाता है यक्स और यल ठीक है समझ में आया न यानि इसका मतलब ये है कि आगे 50 आने वाला है इसका मतलब है 50 पीछे छूट गया आगे जा रहाया भी ठीक है अगला कुश्चन था कि इसमें रेफनल नंबर कौन है देखो भाईय बाबू मैंने आपको इसका कांसेप्ट बताया था कि वो नंबर जो अंडर रूट में हो या घनमूल के चिन्ना के अंदर हो और उसका पूरी तरह से ना वर्गमूल निकल पाए ना घनमूल निकल पाए यानि जो चिन्न लगा हो परजन टाइम में उसी की बात करेंगे तो वो एक अपर्मिय संख्या होती है इसके अलावा जो सभी सिंबल होते हैं वो भी अपर्मिय संख्या होती है ठीक है तो इनका ओवर्गमूल पूरी तरह आप नहीं निकाल सकते हो ये एक परफेक्ट रूट यह नहीं बोले कपरफेक्ट स्कॉयर नंबर नहीं है यह आपका परफेक्ट स्कॉयर नंबर है सका भाई पाजाएगा बट यह यह अइसा नहीं है इप लिए रेफनल नंबर है समझ में आया सर्मा जी आया समझ में आयूसी राजपूत दीपेंद्रियादो लोकुष सर्मा हमाई भी ड्राइवर है ऐसी बात यह लोग ले आते हैं कि कलेज्य को ठंड़क मिल जाती है अच्छा आये आये इधर आये इधर आये इधर आये यह बताइए कि सत्तर एक सट्थ एक सटासी और अगर हमें कादूठिया उलेले में जो कम पड़ रहे हैं हं 21 हुए इनमें यह बताओ कौन-खौन अभध्य संख्या है है कौन-खौन-भध्य संख्या है कि बोलिये कंपोजिक नंबर इनमेंसे कौन-गौन taki को a णीता-जी रोनेसे काम चालता नहीं है आं चीन हे तो हस्के जीयों जीवन में ये का पल भी रोना न को गान सो अ तो क्या करना है रोहिए मत नीचे नंबर चल रहा है उस पर कंटेक्ट करिये उस पर कंटेक्ट करिये बेसिक मैद पढ़िए उसे मुझे पता आप रहा है होता नहीं जो लोग चैटिंग करते हैं इमोजी भेद्य रोने वाला लेकिन बाबू तो उधर खाना खा रहा है वो रो नहीं रहा है बस वो तुम्हें दिखा रहा है समझे रहे हो कि नहीं तो ऐसे इमोजी मत बेजो चलो पढ़ाई करो इसका सबसे पहला जबाब आया है भाई लोकुस का और मोहित ठीक है रतना सोनकर आईए देखते हैं बताते हैं यह एक कंपोजिट नंबर है यह क्या है भाई मुझे नहीं पता है यह भी एक कंपोजिट नंबर है यह भी है मतलब 61 को छोड़कर सभी एक कंपोजिट नंबर है सभी अभाजे संख्याए हैं है ना समझ रहे हो ना भाई लवकुस सर्मा को पर्मनेंट बलग कर दीजिए इनको हमेशा के लिए बलग कर दीजिए क्योंकि यह पढ़ाई के लिए नहीं बने हैं यह कुछ और काम के लिए बने हैं वह कावत सुने नहीं हो कि बोल देंगे गंदा लगेगा थोड़ा था सब गया चली जहीं है तफिर पतरिया की चाटे ना तो यह रहने दो इनको उसके लिए भी अब चलो अगले में 112 121 131 इन में क्या कोई अबहाजय संख्या है इन में क्या कोई प्राइम नंबर है बोलिए फटा फट बोलिए आगे चलिए बोलते रहिए बढ़ते रहिए को जोई है कि बीभाज्जिता नीद में पढ़ाया हूं क्या आप लोगों एब बीभासड़ानियम नैंपराया हूं इसमेंos भी आकरशन पर आला हूं कमेंट पे ध्यान देने दिमाग डिश्टरब होता नहीं पड़ोंगा आप जाओ चलो यह बताओ भाई कि तीन बटा पांच और साथ बटा नौ इनमें कौन प्रॉपर फ्रेक्शन है बोलिए अगर इनको हम ए लिख दें इनको बी लिख दें तो इनमें प्रॉपर फ्रेक्श कि महाद्यों ठंडा रहिए नाम तो आपको प्रभू का है मैं कुछ बोल भी नहीं सकता है इसलिए डर भी रहा हूं लेकिन काम तो आपका नहीं लग रहा है चलिए आगे बढ़ें कमेंट करते रहिए फटा फटा अपनी बात बताते रहिए ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुड बेरी गुड साथियों मैंने आपको बताया था कि वो फ्रेक्शन दोनों एक जैसे एक आए यह दोनों प्रपर फ्रेक्शन है दोनों उचीत भिन्न है यह दोनों उचीत भिन्न है क्योंकि इन में क्या है हर बड़ा है अंस्चोटा है जिस भिन्न का हर बड़ा और अंस्चोटा होता है वो प्रपर फ्रेक्शन का लाती है नीचे नंबर चल रहा है जिनको कोई इंक्वारी करना उस पर संपर्क करें यहां पर पढ़ाते समय में किसी का कोई परकार का बात चीत या इंक्वारी का जवाब नहीं दूँगा निबेदन है नीचे नंबर चल रहा है उस पर संपर्क करिए खुब बुजाईए खुब 25 और 25 अपान 38 इन में से क्या कोई मिस्रित भिन्न बन सकता है क्या कोई मिस्रित भिन्न यानि की मिक्स्ट फ्रेक्शन बन सकता है बता ये जबा दीजिए देखिये ये रिवीजन कलास है इसमें सिर्फ रिवीजन हो रहा है इसमें कुछ नया नहीं पढ़ाया जाएगा जो में पढ़ब बैदन है आप कोई मिक्स है कोई मिस फरेक्शन यह आपको बताना है तो यह मिस्र फ्रेक्शन है क्योंकि यह क्या है अनुचीत भिन्न भी है इंप्रॉपर फ्रेक्शन है इसे मिस्र भिन्न में बनाया जा सकता है ठीक है क्लियर और और वैसे आप लोग भिन्न कितनी परकार की पढ़े हैं कि मैंने आपको फ्रेक्शन पढ़ाया है न कितनी परकार का पढ़ाया आप लोगोंने हाँ बिन्नों का जोड़ घटाना गुड़ा भाग भी डियलेट की परिक्षा में आएगा बिन्नों का एल सीए मेची अब भी आएगा हूं आईये कमेंट में उधर रख देता हूं में अब नहीं देखूंगा किसी का देखूंगा ही नहीं दिमाग चाटके चटनी बना दियो तुम लोग चलो कमेंड नहीं देखूंगा देखिए अब इसमें बताईए तीन बटा पांच और धन आठ बटा साथ इनको जोड़ना है तो कितना आएगा जोड़ के बताईए चलिए जल्दी करिए बोलिए कितना आएगा यह कि यह क्लास यूपी डीलेट फ़र्स समेश्टर के सिलेबस पर अधारित चल रही है उनका जो लेबल है उसी के आगे पीछे यह क्लास चलेगी इसमें ना तो कुछ हाइप हाई करेंगे ना बहुत कम ठीक है साथियों इनको जोड़ना बता देता हूं करास मल्टीपल और लसीम दो विधी होती है करास मल्टीपल करेंगे तो यह सात्री के कैस और बीच में प्लस है तो प्लस और यह पांच अठे चालीज खिक है और यह पांच अठा पैतीस फाइनल में एक सथ बटा पैतीस इसका आंसर आएगा इसमें आप कुछ और भी सिंपलिफाई कर सकते हो तो कर लो और नहीं कर सकते हो तो छोड़ दो इमानदारी से बेज़ती ना करो कि तीन बटा चार धन पांच बटा चार इनको जोड़ना और भी आसान है कि नहीं है न है आप लोगों के पाठिकरम में इसी लेबल का कुश्चन है इसलिए मैं कोई हाइप आई नहीं करवा रहा हूं इनको भी आप लोगों को जोड़ना है ऐ से क्रास मल्टीपल कर लीजिए या फिर आप ल्सिएन करके भी कर सकते हो क्लियर थीक है तो यह बिन्नों का जोड़ना घटा ना है इसमें गुड़ा भाग भी है वह भी बता देता हूं ठोड़ा बहुत त्राई कर लेना अब करोगे इतना बड़ा का दे दिये कौन करेगा कोशिस करोगे आएगा यह हमारे कोपड़ी में तीन बसा है तीन बार बार क्यों लिखता भई ध्यान देना अब इनको क्या करना मल्टिपल करना है साथियों इस तरह के जो कुश्चन होता है ना उनको हल करना बहुत आसान होता है इनको हल करना बहुत आसान है क्योंकि देखो यह एक दूसरे में छिपे हुए है पहले से जैसे 34 दूना 68 होता है और 43 दूना 86 होता है फाइनल में देखो तो यहां पे 1 आया यहां पे 2 यहां पे 2 यहां पे 2 में 1 का 1 में मल्टिपल करो तो 2 बटा 2 आएगा यह कटेगा तो 1 आएगा कितना आसान है न इस तरह का आप लोगों को फरेक्शन दिया गया था है से आप लोग कर लेना यह सब आप लोग पढ़े हैं इस समय रिबीजन क्लास चल रही है रिबीजन क्लास चल रही है क्योंकि मैंने कांसेप्ट वाली कलास पढ़ा दिया पहले से सिलेबस खतम हो गया है कि एक और बताइए कि 1.25 अपान 15 और धन एक बटा कि 2.5 कि इसको कितने लोग कर लेंगे मंदारी से बताओ कि बताओ कितना आयका करके बोलो फटा फट देखिए आप लोगों को सिर्फ ट्राई करना है वो गीता पढ़े हो ना कि पढ़े नहीं कम से कम सुने तो अब किसी भी भाई आप लोग धरम समुदाय से हैं कहीं से भी हैं जहां भी अच्छी जानकारी मिले उसको लेना चाहिए यह नहीं देखना चाहिए दूफरे जाती का है दूफरे धरम का है दूसरे समुदाय का है कैसा वैसा जानकारी कही इसे भी मिले रास्ते में जा रहे हो गंदे नाले में भी अगर कोई अच्छी चीज पढ़ियत निकाल लेना चाहिए हाह क्योंता है वह तो इतना साफ है कि उतना साफ हम लोग नहीं है कि अधर्थी पे कुछ आए नहीं अजय को का क्या है आके बढ़ें है ठीक है सभी कर लेंगे कि नहीं कुछ लोग इसमें कंफ्यूजन में हैं तो मैं बता देता हूं देखें यहां पर दो अंक पर दस हूद है साथी उंपर दस हम लों है सभसे पहले आप दस हम हमलों गणाओगे नीचे उपर100 से जबढ़ होगे नीचे 100 से जबढ़ गे तो दो इसको हल कर लोगी ना कि लोगे निस्दीज उकला ने भूर्स पतनी कहां से पैसा हो जाते हैं बहुत शुकता हुज शुक तवलेंगे ईंउ पर लक्त और ल擊र ड़ते रहते हैं लिखते रहते लिखते लिखते रहते जंडया कर देते इनको प्रांद करें कि दो सब्सक्राइब कर लेना बागे को बढ़ते हैं यह बताइए बार बार थरी थरी आरहा है यह का है को आरहा है अब मैं इसको थोड़ा से हटाना चाहता हूं आप लोग बताओ मुझे 25 अपान 1 818 वाँ 7 अपान 9 इंका सी हम बता कितना आएगा इनकाarm कितना आएगा पॉलिए फटन कारी न कितना आएगा साथा जल्दि करो फटन आएंका लसे एम आप लुग डाटाशा करके रखार इए जिनको पढ़ना हैी इंटरनेट कि साम तक कुछ लोगों का नेटे खतम हो जाता है ठीक है आईए मैं बताता हूं देखिए साथियों इसका मैंने सूत्र बताया था अगर इस तरह से आपको ल्सीम निकालना है तो अंसों का ल्सीम नीचे हरों का एक सीफ करेंगे कि आप सबको मालूम है कि अंसों का ल्सीम धन हरों का सीव करेंगे है ठीक है क्लियर तो बात पकई ना है तो कर लिजिए पच्चीस और साथ का ल्सीम करेंगे साथियों वह छोटी फे छोटी संख्या जिसको 25 और 7 दोनों से भाग देने पर कड़ जाए तो वह इनका गुड़नफल होगा क्योंकि दोनों संख्याएं क्या है सहा अभाजे हैं सहा अभाजे वो होती है जिने इंगलिज में को प्राइम बोलते हैं इनका फैक्टर वन के सिवा और कुछ नहीं तेरे सिवा नहीं मेरा कोई दूजा तो साथ का गुड़ा करेंगे साथ पचे पैतिस हांसिल तीन और साथ दूना चाउदा तीन सतरा एकसो पचातर इनका अगर हम लोग है सीफ करेंगे वह बड़ी से बड़ी गिंती जुन से यह दोनों कट जाएं तो तीन होगा है तो वन सेबंटी फाइप अपान थ दोनों का कि अगरे शीवानी उपाद्ध्या देखें नाइन होगा नाइन क्यों क्योंकि हमें एटीन और नाइन का देखो यहां पर थोड़ा कन्फ्यूजन वाली बात जो थी इनका है सीफ निकालना है ना एक सीफ मतलब हाइस्ट कामन फैक्टर वह बड़े से बड़ा फै और प्रसानी तो बताइए कि कोई परसानी नहीं ना ना कोई टंशन नहीं न सबी साथियों से एक बिनवर निवेदन है जल्दी से कलास को local करिए डेर मत करिए कृट अ जितने भी साथी कमेंट नहीं कर नहीं रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें जितसे कि वह कि इसको साधारण भिन्ने में बदल के बताओ कितना आएगा कितना आएगा कि कोशिज करिए और मुझे बताइए कितना आएगा इपर आयूशी राजपूद इंद्रेश मौर्या ठीक है आई इसमें पर्फेंटेज का चिन पहले फे लगा है एक बार फिर से याद दिला दूँ आप लोग अभ्यास प्रस्न कर रहे हैं इसमें अलग-अलग तरह के बहुत सारे प्रस्न होंगे एक परकार से खीचड़ी है यह में मुद्ल का दाल चावल सब्जी नमंग मसाला सब मिला है तो एक जैसे कुस्टन नहीं रहेंगे में 3 कर दो अगर जाइए पर्फेंटेज काई खीचन लगा है आट मैंने आपको बताया था अगर जीन हटाना है इस सौ से भाग करना नहीं अगर प्रफेंटेज का चीन लगा उसकी सांतोना के लिए उसके पास रख देते हैं अब इसको भी लग रहा हम भी डबल हो गये हैं और जब डबल हो गया तो क्या करेंगा यह बटा पांच उपर वाला भिन्वाइसे लिख देंगे गुडा कचिन लगाएंगे यह पर्ट जाएगा है ना जब डबल हो जाएंगे तो पल्टी मर जाएंगे यह अफिकांगए लसाव नहीं तो इनको परमानेंट ब्लग कर दीजिए गा अंसुल कुमार को पांच मिनट के लिए ब्लग करिए अगर नहीं सुधरते हैं तो हर्मार अंसा दम के लिए ब्लग इनको हल कर लीजिए साथियों आप यहां से पाओगे कि दुश्य काटोगे दुश्य दस जीरो वन अपांट टू फाइब जीरो एक बटा दो सो पचास आएगा एक बटा दो सो पचास आएगा ठीक है इसमें किसी को कोई परेसानी है तो बता दो मुझे नहीं न अभी कर लोगे भिन क्या है आप लोग जानते हो आप बिन क्या है जानते हो चलो आजाओ यह एक है आलू आलू मतले जानते हो पोटेटो अब मैंन्डा बोलता तो कुछ लोग गुशाइज जाते हैं हम तो अंडा ना यह बताओ अगर इतनी आलू जो है इसमें सड़ी निकली कितनी इतनी इसे भिन्न के रूप में लिखना है तो हम कैसे दिखाएंगे कि कितना भिन्न आलू सड़ी है जैसे च्छा बटा आठ सड़ी है या दू बटा पांच सड़ गई है भाया या एक बटा तीन सड़ गई है इस आलू का कितना भाग सड़ गया बोलो इसको आप फ्रेक्शन के रूप में दिखाएंगे यही मैंने पढ़ाया था भिन्न के बेसिक कंशेप्ट में कितना नेहा बर्मा बता रहीं वन अपान फोर और कोई अनिवन भै नेहा जी ने दो बार बता दिया प्रियंका ठाकुर आयूसी राजपूत और प्रीति क्रियेशन वन अपान फोर अच्छा जब एक बटा चार सड़ गई है भाया तो कितनी अच्छी बचिए इस पोटेटो का आलू का कितना भाग है जो सही है मतलब चटनी अटनी बनाने लाइक बचा है कितना आलू चटनी बनती है का देखिए वन अपान फोर भाग सड़ गया यह तो बात सही है पक्का है कैसे होता है वो मैं बविस्साब बताऊंगा बचा हुआ भाग की बात करें तो तीन बटा चार knobs ठीक है थिरि अपान फोर द को टोटल इसके पहले देखें कि कितने पार्ट है तो एक, दो, तीन, चार पार्ट थे, चार पार्ट टोटल है ना, तो अगर हम कुछ भी करेंगे तो नीचे फोर जरू लिखेंगे, अब हमें निकालना था कि कितना भाग इसका सड़ गया, कितना खराब हो गया है, तो वो कितना है, केवल एक के तो खराब हुआ है, कितने में समप्ति, गृर्ए, मतलब खेत और गयरा कापउटका बंटा जating कातता है तो उनेना तो नहीं सँने हो टाटा चाचा में सुने एक दो तीन तो तीन हो जाएगा, यानि तीन बटा चार भाग इसका सही है, एक बटा चार भाग खराब है, जिन लोगों के दिमाग में कुछ चल रहा है कि यह सही है कि गलत है, वो देखें इधर, इन दोनों को हम जोड़ दें तो एक आना चाहिए, मैं और तुम जब हम हो ज जाएगा, फोर अपान फोर यानि फाइनल में वहान आजाएगा फिर इसका मतलब यह सही था ना, यह क्या था सही था ना, समझ में आया, नौसाद खान, कह रहें, ब्रेक अप हो गया, क्या करें, भई सबका जिम्मेदारी मैंने ही ले रखा है, कहा, यहां आपना तो समल नहीं रहा है, हो गया, कहीं और ट्राई करो, और क्या कहें दुम्हें, आप बचाय रहें ना, इल्लाद गुंसा खा जाओ कहीं, चलो, यह हो गया, अच्छा ठीक है, इसमें एक चीज और बताईए, समझ यह, अगर इसके और भी हिस्सेदार आ गये भईया, कुछ लोग, और कहीं से टपक गये तब, अब इसमें से तीन हिस्सा इसका कलरफुल हो गया, मतलब सड़ गया इस आलू का भई, तो यह बताओ, अब कितना भाग इसका खराब हो गया, कितना भाग खराब हो गया, बताइए, देखिए, पहली बात तो इसमें जो पार्ट थे वो बढ़ा दिये गए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, टोटल छे भाग हो गया, कितने हो गया, छे भाग हो गया, तो हमें तो सबसे पहले नीचे छे लिखना है, किसी भी दसा में, क्योंकि टोटल छे हिंसे हैं, अब क नेहा बर्मा, सरिता देवी, पीके बर्मा, पीके बर्मा, मतलब पीके बर्मा बने हो, चलो ठीक, अगर सही वाले भाग की बात करें, तो ये भी तीने बच रहा है, तो ये भी तीन बटाचे होगा, अगर हम तीन बटाचे में तीन बटाचे जोड़ेंगे, तो एक आ जाए क्या-क्या माने के क्या-क्या कर जाते हैं पढ़ाए तो सब कुछ हो भई या इसमें से थोड़ा बहुत रिवीजन करना है तो यह बताओ आप लोग इमांदारी से इमांदारी से बताओ भई इमानदारी से मतलब समझे रहो इमानदारी तो लोगों के पास आजकल बची है नहीं लेकिन बोलते हार कोई है यह बताइए कि संख्या 28 के कितने अपवर्तक हैं अपवर्तक हैं यानि फैक्टर है 28 के मैक्सिमम कितने फैक्टर हैं बोलिए कोशिस करिए और उनके नाम भी बता दीजिए तो ज्यादा अच्छा रहे हैं जैसे कहें आपके कितने हैं मतलब क्या आप खुरी सोचों में क्या बोल सकता हूं तो अक्सल लोग बोलते हैं बस एक तुम्हेरे अलावा नहीं लेकिन सब्सक्राइब होती है चलो जो लोग यहां पर काफी तकलीफ में थे उन्हें थोड़ा तफली मिली होगी कि एक और सुनिए कि एक और सुनिए कि वह क्या है कि हम एक और कुछ पूछने वाले थे यह कि इनका मल्टीपल कर लोगे आप लोग इनकी अगर हम अपवर्तक की बात और फैक्र की बात करें साथ यह कि तो क्या होगा यह कितने कितने नंबर से किस से कमपलेटली डिवाइड होगा हमें उनी को फाइंड करना है तो यह 1 से भी होगा 2 से भी होगा 3 से तो होगा नहीं 4 5 4 से होगा 5 से नहीं होगा 6 नहीं होगा 7 से होगा 8 9 10 11 12 13 14 15 अब कहीं नहीं होगा 14 से होगा और 28 से होगा ना मैंने आपको बताया था जब भाज्य और अभाज्य संख्या बताया था ना भाज्य और अभाज्य संख्या में मैंने एक अजीव टाइप का एक्जामपल दिया था आपको हां इमांदार और बेमान है ना इमांदार और धोके बाज वफदार और बेवफ़ा बताया था ना बताया था ना कि जिनका दुए लोगों में काम चल जाता है मतलब दो ही लोग हैं अपस में वो ये भाज्ज में आते हैं और जिनका चारों लोग से नहीं काम चलता है वो भाज जे रहना नहीं है अब भाज जे रहना लेकिन कुछ लोगों की बात यह लग है जो लोग हमारी सारी क्लास देख रहे होंगे वह हमारे सारे मतलब समझ रहे होंगे मैं जो बोल रहा हूं जो पढ़ा रहा हूं और जो लोग कभी-कभी आते हैं वह ऐसे कहेंगे पागल है अगले प्रस्ण पर आगे वढ़ें मैंने पूछा था इसके कितने अपर तक हैं तो भाइए इनके फैक्टर की बात करें तो टोटल छे फैक्तर थे कितने थे छे होगा ना हाँ इनका अगर बात करें मल्टिपल की ती अक्स का इसमें गुड़ा करेंगे तो यह घाते जुड़ जाएंगी घात तीन हो जाएगा यह तीन अक्स हो जाएगा यह हो गया खतम है ठीक है किसी को कोई डाउड तो बताईए नहीं ना 699 और 324 का HCF बताओ 699 और 324 इनका HCF बताओ इमांदारी से कितना आएगा जल्दी करिए कितना आएगा जरा सोचके बताईए HCF कितना आएगा इनका कोर्स सेमेस्टर से ले बस आपका खतम हो गया है लेकिन इसमें हम लोग कुछ रिवीजन कर रहे हैं रिवीजन कर रहे हैं आपको पता है न तो यह बताईए कि 3 बटा 7 और 5 बटा 9 इनमें कौन सी भिन्न बड़ी है पताईए जबाब दीजिए इसमें से कौन सा फ्रेक्शन बड़ा है और कौन सा छोटा है आपको सिर्फ लार्जेस्ट फ्रेक्शन बतानी है कौन सी बड़ी है जबाब दीजिए प्रियंका कुमारी आयुसी राजपूत मोहित आसुतोस पूर्निमा तिर्बेदी रुची आदो अन्नु सुकला विकास गालोत आसिता कुमारी भिमलेस अपका कमेंटार है ठीक है थिरी अपांच सेवन को लोग कह रहे हैं कि बड़ा है लेकिन कैसे जान गए कैसे जान गए कोई तरीका लगाया मैं सब बताऊंगा डीटियल में बताऊंगा टेंसन नहीं लेना जाना नहीं कहीं छोड़के हां चलो क्योंकि बड़ी मुसीबत होती है आप लोग चल इन दोनों में कौन छोटा है बताइए जब आप दीजिए कौन छोटा है पड़ाई कर लीजिए मिस्टर इंक्वारी करना है तो नंबर नीचे दिया गया उस पर कांटेक्ट करना ठीक है अभी सिर्फ पढ़ लीजिए सांती से अपने आपको थोड़ा समाल के रखिए चली मैं पूरा कांसेप्ट बताता हूं मैं थोड़ा सा कुछ बदल रहा था यहां पर है थोड़ा अच्छा लगे गंदा फल लग रहा था कि अमरेश कुमार को ब्लक करिए अमरेश को तुरंद ब्लक करिए पहला तरीका इनके हर का LCM लेंगे इनके हर का क्या करेंगे LCM ले लेंगे तो इनका LCM साथियों कितना आएगा सेबन और नाइन का 63 आएगा ना यह 63 हम दो जगा लिखते हैं ऐसे इनके 63 में क्या करेंगे इस साथ से भाग करेंगे तो 2764 नओ का 3 में गुड़ा करेंगे नब 27 को दिख्वाट से जब भाग करोगे 63 में 7 का 5 में गुड़ा करोगे션 आएगा अब कॉन बढ़ा है 27 रूपयया में 63 लोग को बाहरा है और 35 यह लौक सब घलत बताय थी लपिए यह फैली यह जोटा है जो पहले इती सका सब इसमझ में कि नहीं कि नहीं फटा-पोस तरीके से करते हैं ना ऐसे नहीं हवा में बोल देते हैं कि यह है वो है इसा वैसा नहीं कि इसमें भी ऐसे ही करेंगे इन दोनों का पहले LCM लेंगे LCM 10 आएगा तो इस 10 को दो जगा लिखेंगे लिखेंगे अब क्या करेंगे जो LCM आया है साथ हुँ उस LCM में यह LCM 10 कौन बताया अरे भाई तीन पचे 15 आएगा आप LCM निकाल लो 15 आएगा 10 नहीं आएगा इस LCM में पहली भिनिके हर से भाग करेंगे तो साथियों जब प्हेच करो तीन पार जायएगा और अधिर क्या होगा 3 का गुणा कर दोगे को भी दून अछ्छा तेखो यहाँ पर छे चौकिलयत में 15 बोटना यहां पर पांच में 15 बटना यहां प्यांज में ज्यादा यह मिले कर तो जिसमें जादा-णार की प्यादिनी साफशत रचना साक्या जी गुड इबनिंग रोशन कुमारी है ठीक है ओके है चलो समझ गए इस तरह से आप फ्रेक्शन में छोटा बड़ा निकाल लेंगे ना अगर इसमें हम कहें इनको आ रोही और रोही करम में लिखना है असेंडिंग डिसेंडिंग आडर में तो कैसे करेंगे बताओ कर लोगे की नहीं भाईया एसेंडिंग डिसेंडिंग आडर कर लोगे की नहीं आप लोग मुझे करके बताओ चलो चलो चलिए बताइए इनका एसेंडिंग डिसेंडिंग आडर साथ बटा दो और एक बटा तीन का आरोही करम आरोही करम बताइए एसेंडिंग आड लोग बंदगर के चले गए अभी जो थे लाता हूं आप लोग जल्दी से बताओ कोई भी नहीं होगा ठीक है अब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो चलो ठीक है सब्य बता लिए कोशिस कर लिए हिमानसु सुकला परगति सर्मा ठीक है कोशिस किया आप लोगों ने आई ये बताता हूं कुछ ज्यादा चमक राय का कुछ ज्यादा लाइट पड़ रही है क्या भाई मुझे तो लग रायक सही जा रहा है देखिए साथियों सबसे पहले हम इसमें समझेंगे कौन भिन बड़ी है कौन छोटी है उसके लिए सब का LCM करेंगे इन सारे नंबर का आप LCM कर लेंगे तो कितना आएगा पहले तो एक के बार में करेंगे ना साथियों इनका LCM अगर हमें जल्दी निकालना है तो हम कुछ इस तरह करेंगे तीन नो दो और साथ इनको जब हम तीन से काटेंगे आपको पता है तो एक बार में यह तीन खतम हो जाएगा तीन आएगा फिर से दुबारा तीन से काटेंगे यानि दो बार तीन मिलेगा दो बार तीन मिलेगा कहने का मतलब अगर मुटा मुटा हम बात करें कि तीन और नौ का LCM बता तो क्या होता नौ होता ना तो नो का गुडा करना है नौ दुन आठारा अठारा सत्य कितना होगा एक सोचाबविस ना चलो बता देता हूं देखो यह तीन एकम तीन तीन तिन से काटोगे कि दिन तरिक करनो नव दुन ठारा या ऐसे कर लो दूज सते चवदा चवदा चवदतियां 42 42 तिन दुन अच्छा तीन चोक 12 126 तो 126 हम नीचे लिखेंगे ऐसे कितनी बार लिखेंगे जितनी हमारी भिन्ने है उतनी बार लिखेंगे यह इनको हल करने का बेसिक तरीका है ठीक है अब साथियों साथ से हम भाग करेंगे लसीयम में आप साथ से भाग करोगे लसीयम में लसीयम 126 आया है तो साथ एककम साथ कटाओगे तो पांच आएगा और छे उतार लोगे तो साथ अठे चपन अठार आएगा अठारतियां चववन जो भागफल आएगा उसको अंस में मल्टीपल करते हैं तो अठारतियां चववन यह तरीका है बेसिक ठीक है समझो अब द होता है ना तो 36 तो 946 ना यानि एक और चार कहने का मतलब चवदा आएगा चवदा पंचे सत्तर कुछ लोग कंफ्यूजन में हैं उनको दिखा देता हूं कैसे आएगा भाई भाग करके देख लो ना बाग करके देख लो कि जोड़ा नहीं 126 होता है ना नो चववशतिस न तो दूई चंग 12 और दूए एक कम दूई 61 आएगा 61 जो आएगा साथियों क्या करोगे उस 61 में साथ का गुड़ा करोगे तो साथ एक कम साथ साथ चंग 42 समझते चलो पूरी कहानी क्या है कि समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा भई इसी तरीके से क्या करेंगे 126 से क्या करेंगे 126 में तीन का भाग करेंगे तो तीन चोग 12 तीन तुन अच्छा बाया लिस आएगा बैलिस का एक में गुड़ा करोगे बैलिस अब इनके सब ही के हर बराबर है तो हम इनमें कंपेर कर सकते हैं कि कौन बढ़ा है कौन छोटा है बोलो compare कर सकते हैं आप कौन बढ़ा है कौन छोटा है बोलो कर सकते हैं न तो कौन बढ़ा है इसमें फिर कौन सबसे बढ़ा है पहले तो यह बताओ इसमें सबसे बढ़ा कौन है भाई आरोही आरोही आप लोग जानते हो कि नहीं आरोही का मतलब होता है यह कोई के नाम नहीं है सेंडिंग आडर मतलब सबसे छोटा पहले पहले सबसे छोटा गिंती तो सबसे छोटा की अगर बात करें उपर वाला ही देखना है बस तो से बंटी फोर्टी टू है कि यह 42 अपान 126 सबसे पहले है यह सबसे छोटा है फिर यह उससे बड़ा है सतर बटा 126 फिर यह 54 बटा 126 इससे बड़ा है कि 427 बटा 126 इससे बड़ा है कि समझ रहे हो बहुत अच्छे चलिए तो साथियों इनके रियल जो बैलू है उनको पुट कर दीजिए 42 बटा 126 इक बटा 3 कमान था 30 बटा 126 पांच बटा 9 कमान था 54 बटा 126 इन halp 53 साथ कमान था और 427 बटा 126 साथ बटा 2 कमान था यह नि इसमें सबसे बड़ा एक बटा 7 बटा 9 और सबसे छोटा कौन है एक बटा 3 हुआ यह हो गया इनका ascending order यानि आरो ही करम आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा ना भाईया लिख लिजिए फिर काहे को टेंसन इस तरह से आप लोग ascending order कर लेंगे मैंने उसमें नहीं बताया था क्लास में इसलिए मैं यहां पर बता देता हूं लिख लिजिए फटा फट अब आप लोग कुछ और भी करोगे खुद से लेकिन आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं अभी तक क्यूँ अभी जितने भी candidate जुड़े हैं क्लास को तुरंद लाइक कर दे देर ना करें फटा फट लाइक करें ठीक है अब एक question आप लोग खुद से करोगे लिख लीजिए लिखिये एक बटा साथ एक बटा साथ पांच बटा नौँ लिख रहा होग नहीं question है एक बटा साथ पांच बटा नौँ तीन बटा दूई और साथ बटा तीन का आरोही करम यानि ascending order बताईए ascending order बताईए धिमानसु बोल रहा है इतना explain नहीं करना था ये इतना explain करना इत मेरी आदत बताईए इनका ascending order क्या होगा explain करने पर इनकी सांसे रुकी रही है ना करें तो क्या होगा कि इसको आप लोग करिए गाव मैं नहीं बताऊंगा दूबारा इसमें से हां तो ये बताईए question ये है कि पचास और साथ कि ये बीच पचास से साथ के बीच में कितनी अभाज संख्याएं हैं कि पचास से साथ के बीच में कितनी प्राइम नंबर हैं बोलिये कि 42 के बाद 54 तब सत्तर आएगा हां यार मेरा भी दिमाग कहीं गड़बड था का देख लो आप लोग जो भी है हो सकता है कहीं कहीं भाई मिस्टेक ठोड़ा हो जाता है गड़बड वाकी सही है चलो ठीक है हासन खान बहुत अच्छी बात है अच्छी बात है कि आज ब्रेक अप कर दी और तुम अच्छी लाइन पर आ गए अब यहीं उद्देश से जिन्दगी का जो कर रहे हो इसको कर लो अच्छी बाकी कुछ नहीं बताना है कि आपको छोड़ने का प्लान बना रहा है तो आप उसको उसके पहले छोड़ दो समझे रहे हो फिर उससे आपको खुसी मिलेगी बेतर वाली कि यह भाई भाई नहीं किया नहीं तो यह होगा हरे आ गया बतो गया बचा मेरा कुछ है नहीं वास्तों में पहले भी कुछ नहीं था अब बर्ण था जो आखों के आगे आपको दिख रहा था वह दूर हो गया चलो इनके बीच में कितनी अभाजय संख्याओं कौन कौन सी है तो अगर हम बात करें तो अभाजय संख्याओं में 53 है कौन है 53 है 51 तो है नहीं यह कौन बता रहा है परभा दीपा कि सब गलत है 55 अभाजय कहां है 55 तो प्राइम नंबर है नहीं पिरपन है फिर 57 57 भी किसी से कड़ता है ना तीन से कड़ जाता है 69 हमें लग रहा 2 ही है दो ही है 50 से 60 के बीच में पूछा था ना कि दो ही संक्यात मुझे लग रही है कि जो लोग 57 को बोल रहे हैं वह तीन इकम तीन और तीन नवा 27 उन्नीस त्रिक 57 होता है कि उन्नीस से कड़ जाता है 57 ठीक है तो आगे बढ़ते चलिए रिवीजन ही करना इसमें कुछ ज्यादा था नहीं फिलहाल के लिए जयर अच्छा में एक रेखा खुचर्ण एप एक रेखा ऐसे खिवचर्ण अ कि यह किस तरह की रेखा है और परसान जिंग भत अच्छे बताइये इस रेखा का नाम बताये और इस रेखा का भी नाम बताईये आशिए मैंने पढ़ाया आ आप लोगों को पढ़ाया था न कि या बताइए सोच कि बताइए क्या होगा चलो देखे साथियों मैंने आपको वक्र पढ़ाया था या कर्ब लाइन न वक्र रेखा दीपेंद्र ने सबसे पहले भी बताया है यह मैत वाले जिग जाग बता रहे हैं अब जिग जग क्या है मुझे नहीं पता भाई आकड़े यह चप्टर पढ़ाया हूं न अब मुझे इसमें पढ़ाने का मन नहीं करता है क्योंकि बड़ा बोर फलकता है क्योंकि यही चीज बेसिक में भी पढ़ाओ जीरो लेबल में और यही सब इसमें भी कहानी है तो कब तक कितना तक पढ़ाओगे इसको मजा नहीं आता है एक यह बताईए दो कगात आठ इसका मान बताईए मान बताईए बहुत बड़ी कलास नहीं चलेगी आप लोग पहली बात तो कलास को सेयर नहीं करते हो और एक सिकेंड समेश्टर या थार्ड समेश्टर कोई दूसरा कलास अब चलाएंगे राद दस बज़े से कोई और समेश्टर की कलास चलेगी अब अब फास समेश्टर का मुझे लग रहा है बंद करना पड़ेगा क्योंकि आप लोग सेयर करते हैं बच्चे सो भी नहीं आएं तो बोलते हो वह अपनी अपनी बात है अलग-अलग बोलने वालों की तीन अंक की संख्याओं का गुरण खंड बिधी से लसीं करेंगे इसमें थोड़ा भाईश्च्या में थोड़ा मतलब चीज समझने वाली है तो तीक है जो मैंने कुश्चन दिया है क्या यह कुश्चन आप लोग कर लेंगे अंसर कितना आएगा मैं बता रहा हूं फैक्टर मेथेड से ठीक है गुड़न खंड भी धी से वैसे तो लगबाग हर किसी को आता होगा लेकिन फिर भी बताना हमारा दाइद तो है तो मैं बता रहा हूं किसा सब्से पहले किसी करेंगे फिर टॉनटीफोर का करेंगे कि एट के पार आप करो गया तो कितना हो जाएगा दो दूना चार दूना आठ फिर साथियों इसी तरह से हम उस्टीन का अप्र करेंगे आप साबको मालूम होगा अच्छा जितने लोगों को फैक्टर यानि की गुड़नखंड करना नहीं आता है वो कमेंट करके बता दें कि हां मुझे नहीं आता है गुड़नखंड यह जो मैं लिख रहा हूं कि आप लोग समझ रहें कि नहीं बताईएगा ठीक है इसमें आगे बढ़ें तो दो दूना चार दूना आठ और त्रिक चौविस साथियों इसमें करते क्या है पता है जो लोग चौविस बता रहे हैं उनका गलत है LCM वो चोटी से चोटी संख्या होती है जो दी गई इन सभी संख्याओं से पुरुडता हभिभाज्य हो जाए तो जो लोग 24 बोल रहे हैं क्या 16 से 24 कटेगा नहीं कटेगा हूसा साथियों क्या करेंगे प्यर बनाएंगे देखियो प्यर कि फीनों में आरे हैं ना मैच यह क्म से पहना ँप कम दक्यां में बनने चाहिए पूजा मौर्या ये रोज चलती है रोज तीन हुआ ना ये भी देखिया आपस में सब मिल रहे हैं इसमें ज्यादा कुछ गडबड़ है नहीं तो सभी जितने भी मैच करते हुए जोड़े हैं आप देखो तो तीन बार है ना एक एक लिखते एक जोड़ा से एक ठवरे से जैसे किसी के निमंतरण मिलता है ना बहुत जादा क्लोज नहीं है तो उसके एक के लोग जाते हैं ऐसा नहीं कि कुल घर घर बैठे चले जाओ नह अब जो नहीं जोड़ा जिनका बना भै जो अकेले हैं आप लोग जैसे उनको भी यहां सामिल कर लेते हैं जैसे ये दो और ये तीन अब सबका गुड़ा कर लिजिए बस मल्टिपल दो दुना चार दुना आर दुना सोला और सोला तीर तालिस फाइनल में कितना आ गया 48 ब आया समझ में ना ठीक है एक लोग को दावत बोलते हैं चलो ठीक है दावत है समझे लो अब चलिए आगे बताईए 48-72 और मान लेते हैं कि 24 भी है मतलब यहां पर कुछ समझ रहे हैं आप लोग कुछ अलग है यहां पर सोला भी लेलो चलो आसान रहेगा इनका LCM बताईए तंख्यां धेर सारी हैं यह सब कोरोना की ब्रिद्धी वाले हैं कोरोना काल में इतना जादा बढ़ गए हैं बताओ क्या होगा इसका कुछ लोग नहीं समझ पा रहे होंगे लेकिन उसको देखिए अब किया आएगा कि यह भी बहुत आसान है इसमें अगर मैं आपको तरीका बताओं अगर आप कंपटीशन में या कहीं वैसे आंसर देना चाहते हैं तो इसमें आपको हल करना ही नहीं है कापी पर नहीं उठानी है आप इ कि अब ही सभी संख्याओं से प्यार से डिवाइड हो जाए प्यार से मतलब कि जीरो आ जाय जाया और अगर इस पर बंच तो मतलब यह माननो कि फिल्ए नहीं हो कि अगर आप यहां देखो तो सब कट जाए मतलब ऐसी संख्या जो सब से कट जाए सब नहीं सब से कट जाए अगर आप देखो 72 हो जाएगा क्या नहीं इसका कुछ बड़ा आएगा मुझे लग रहा है इसका कुछ बड़ा आएगा अगर मैं इस पर 36 कर दूंग अब समझना में जो लाना चाहता था वह आना चाहिए इस पर 18 कर दूंग अब बताएगा यह थोड़ा मैं और आसान कर दिया क्योंकि मैं आसान ही बताना चाहता हूं पहले आसीज पटेल हाँ चलती है रोज चलती है डेली दोड़ती है कि इतना आएगा कुछ चाहत्र तो बता रहे थे कि 144 कुछ 432 जो भी है फिलहाल के लिए आएए एक और हम इधर साइड में ट्राइग करते हैं अगर यहां पर 12 है यहां पर 18 है यहां पर 20 है और यहां पर 24 है इसका क्या आएगा कि देखिए यहां तक मुझे लग रहा है कि 72 सभी से डिवाइड है कि 72 बहुत अच्छे प्रियंका ठाकुर का सबसे पहला जबाब आया है और सही है क्योंकि 72 36 से भी कड़ जाएगा 72 खुद से तो कटेगा ही जैसे देखते हैं जो नेता लोग चुनाओं में खड़े होते हैं वह अपना ओट खुद है देते हैं 24 24 से यह 72 कड़ जाएगा 18 से भी कड़ जाएगा यहनी अब 72 होगा क्या होगा 72 होगा कहने का मतलब LCM वह संख्या है जो दी गई सभी संख्याओं से पूरी तरह कड़ जाए सभी संख्याओं से समझ में आया अगर इनको हम नियम से हल कर देते हैं तो नियम यही कहता है इनको लिखो पहले लाइन मैं बैठाओ कि ऐसे नियम से करबो चलो इनके फैक्टर करिये दो दूना 4 दूना 8 भाई देखो 36 में दो से भाग करेंगे 18 आएगा आएगा पिर दो से भाग करेंगे 9 आएगा और 9 में पिर तीन से करेंगे दो दूना चार तियां बारत याई शतीस ऐसे बनेगा जिनको फैक्टर करना नहीं आता है गुड़न खंड करना नहीं आता बता देंगे ठीक है और हाँ इसमें जो लोग वो जौब वाले हैं और मार डंडा किये हैं वटसप पे और फोन करकरके उनसे गोरना दोना आठडो शोला दोना बत About तीस मुझे नहीं लगता ऐसे आएगा सब्सक्ते है लिए wokatu को को दो से करेंगे तो पहली बार बार कितना बचेगा इस जैदेगा में है तैस यह आठो कि कि दो से कआटेंगे कितना बचेगा मैं नो प्र तीन से न कट्टेंगा दो दूना चार दूना आठ तरीक 24 24 दियां 72 समझ में आ रहा है ना हम गौतम पटेल करें 360 आ रहा है निधी बर्मा का भी आ गया सुपरिया का नहीं आया है क्योंकि यह पढ़ नहीं रही आज हम दो दूना चार दूना आठ तरीक 24 दो दियाएं छे तरीक 18 ठीक है मैंने फैक्टर कर लिए कुछ लोग सोच रहे होंगे बहुत टाइम लग रहा है चलो जल्दी करते हैं यह देखो पेर बना दिया मैंने चार नंबर है पेर का मतलब अगर मिनिममम दो मैच कर रहे हैं तब भी हम पेर बनाएंगे ऐसा नहीं चार लोग का जोड़ी बनती है नहीं जोड़ी दूइए की बनती है अब सनियोग बस अगर यहां पर महौल है जादा है तो अलग बात है और अच्छी बात यहां पर दे इसंते मं यहां बनते हैं संधों लिएंगे यह से नोंगे चाहें यह और यहां पर में समझ के चलना पड़ेगा सबता ये सुनते हैं देखिए हैं में वह घंती दो चारों में होன्ती सब यह देखो कम से कम से कन तीन में पयर शोड़े एक टूसौत मत अब देखो चर दो CT sound पूस्टको भी सब ले लिया अभी सिर्फ दो को मैच करने तीन से मतलब नहीं है यह दो तो सब में था चारो नंबर में दूसरा वाला दो तीन में था ठीक है अब यह दोनों दो केवल दो में ही कॉमन थे निच्चे उपर नहीं थे न एक दो हम इसको भी ले लिए और भाईया कोई दो था ऐसा कहीं तू क यहां पर देख़ो है यहां पर भीए यहां पर भी यह यहां पर है तो एक तो फी a to Pak mahal月 है हम सब में मिलने वाला व यह था यह लो हॢहिध का से धाशकुर। तो साथियों इसके इतना सब हो जाने के बाद अभी तो एक थी वैसे भी बच रहाए है अकिर ला permite एक तो यह भी थिरी उतर जायेगा और एक यह उतर जायेगा है तो समझ में आया ना आया समझ में कि पूनम यादो पहला दिन है अच्छी बात है दूसरा दिन भी कलाएगा आप पढ़ते रहिए कि दो दूना चार दूना आठ तरिक 24 चौविस दियां बहत्तर बहत्तर को तीन से गुड़ा कर दीजिए तीन दूना च्छा तीन सते 21 21 च्छा किटना होगा अगाइस च्छा सत्ताइस 286 आ रहा हमारें तो भाईया क्यों क्या हो रहा था LCM निकाल रहे थे ना हम लोग क्यों भाई कुछ गडबड हो गया क्या इसमें एक मिनट एक मिनट इसका तो LCM 72 आना था यार बादतर आना था ना LCM इसलिए बोल रहा है थे कि जो गुडणखंड भी दी है इसमें बड़ा इसमें चार अंक है न एक से अधिक धेर सारे यंख हैं यह सब गड़बड हो गया अब कुछ लोग कहांगे तो आई नहीं रहा है आई नहीं रहा है कि वहारा दिमाग सही नहीं आज कि कुछ तो गड़बड है सेबंटी टू आएगा यह पक्का पता है पहले सेबंटी टू आएगा क्योंकि सेबंटी टू जो है अभी से कट रहा है न कि देखतें कैसे आता है देखिए एक तो यह दो उतर जाएगा एक मिनट एक मिनट रुके है कि हमें लगता है गुड़नखंड में भी कहीं गड़बड था क्या दो दुना चाथ दुना अर्ट त्रिक चोविस्तियं बाहत्तर अभी देखिए कुछ लोग इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे कि यह सब का हो रहा है एक मिनट रुको मैं इसको पहले भाग विदी से करके दिखा देता हूं फिर गुड़नखंड विदी में जलाऊंगा नहीं तो आप लोग कुछ लोग भागने लगेंगे कहेंगे यह तो गड़बड हो रहा यह तो आई नहीं रहा है आएगा तो 72 ही आएगा यह तो पक्का बता बहत्तर आएगा आएगा आए मैं यहां पर का है कहीं जाना नहीं अभी वह भी बता दूंगा मैं पहले 72 दिखा दूं भाग विदी से तब कि अधियों पहले दो से काटेंगे दो नवा ठारा यह अठारा आज ना साम से कुछ दिश्टर्व है कि मुझे पहले विडाउट था एसा कुछ होने वाला है दो चंग बारा दो नवा ठारा यह अठारा देखो यहां भी गडबड हो सकता है कहीं क्योंकि डिश्टर्व है लंबा डिश्टर्व है कि चलो है तो फिर दो से काटोगे दो त्याहीं च्छा नो दो नो आठारा सब्सक्राइब कर लेंगे यहीं है यह दो गुड़ा दो गुड़ा दो और तीन है दो बार तो दूना चार दूना आठ त्रिक चोविस्तियां बाहत्तर देखिया आ गया ना कि मैंने बताया था कि 72 आएगा ना कि अधर आएगा ना यह क्या है भाग भी दिये वह गुड़नखंड भी दिवाएग क्या है फैक्टर उक्टर करने में कहीं इधर उदर हो गया था क्योंकि सब डिस्मिस लिखा गया था नीचे उपर इधर करके ना तो सिस्टेमेटिक नहीं था इस वज़ासे वह जोड़ा कि लिख लीजिए हो गया आगे बढ़ें चलिए अब इसको फिर से बताईए गुड़नखंड विधी वाला बताऊं कि ना बताऊं क्या कह रहे हो आप लोग बताऊं कि ना बताऊं रिबीजन ही तो हो रहा है वैसे तो मैं रेगुलर में सब बताया ही हूं इसमें मैं बता दे रहा हूं सुन लीजिए आप लोग अगर घंग से लिखेंगे तो फिर से आ जाएगा पहले जो सभी में कॉमन है उनको लिखते हैं फिर जो तीन में या द आगे अगर मैं कुछ दसामलों वाले कुश्चन करवा देता हूं आप जैसे मैंने अभी बताया था अभी एक दो को बताया तो था स्टार्टिंग में तीन गिंती वाले में वैसे ही होगा तो अब यह बताईए 0.03 into 0.001 into 0.45 इसका multiple करेंगे कितना आएगा गुड़ा करके बताईए बता देंगे सब बतादेंगे सबर रखिये थोड़ा बताईए कितना आएगा पोसिस करिया और बताईए आज कुछ प्रॉब्लम है हाँ इतनी बड़ी तो कोईश्चन नहीं आती एक्जाम में नहीं इतनी बड़ी कोईश्चन तो नहीं आती परिक्षा में जो अभी दिया था लेकिन मैं आपको शिखा रहा हूं तो मेरा मतलब है कि आप सब सीख जाए यह बाकी तो दो गिंती से जादा नहीं आता है उनको आप लोग करिये हो बताया कितना है वाल्व समस्टर में आपने अपने वर्येबल से भी पढ़ाया को यह बताता है यक्स का स्वायर आपन टू इन्टू यक्स का पावर 4 इन्टू 1 अपान यक्स का पावर 6 इन्टू 12 इसको अगर हल करेंगे तो क्या आएगा नूर्गुल इंग्लिस का कलास अभी नहीं चल रहा है चलेगा तो आपको सुचित किया जाएगा आप चैनल सब्सक्राइब करके रखिए जल्दी हीच कलास चलेगी ठीक है अपना सिंग सीटेट के लिए आप पी वियर स्टेडी एप में जाकर के ले सकती है बाकी होली बात 23 मार्च से हो सकता है कि आपकी सीटेट के लिए भी मैथ की कलास आ जाएगी ठीक है सुप्रिया जी का अंसर आ गया इसमें वाले का निधी बर्मा का भी आ गया है और कोई किसी का भाईय कौसल्या का आ गया और वनसी का कुसवाहा ठीक है कोशिस करिए यह दोनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है और अच्छे भी हैं सुन्दर भी है 4X का पावर माइनस 5 उन्टू EX का पावर 5 इसका मान कितना आएगा भाईया और 3 बटा 5 EX का पावर 5 इंटू EX इंटू 1 अपान EX का पावर 6 इंटू 5 5 5 5 भाइब गुषायें कितना एक जरा कोसिस करिए मैं बता रहा हूं एक तरब से मैं बताऊंगा चल रहा ही सब में लीजिए कोच त Bennett सम।ं को आपको आपका 32 नंबर में खतम हो गया है लाफ नहीं मिलती है कोई मुसीबत होती है कलास से संबंदित्तों निसंगोच संपर्करिए वटसब पे इसमें देखिए तीन है इसमें वण है इसमें फ़ॉर फाइब अगर हम बिना 10 हमलों के देखें तो यह 3 है यह एक है यह 45 है तो सबसे पहले हम बिना दसमलों का गुड़ा कर लेते हैं तो 3,5,15, हाफिले, 3,12,13, 135 कितना आएगा 135 ना तो साथियों यह 135 लिख दिया जाता है यहाँ पर 2 अंक पर पॉइंट है यहाँ पर 3 अंक पर है और यहाँ पर भी 2 अंक पर है तो 2, 2,2,4,3,7 साथ अंक पर दसमलों के लिए साथियों यहाँ पर 3 अंक है तो हम इसमें 4 ती आगे 0 बढ़ा लेते हैं यह यहाँ पर दसमलों लग जाएगा बस यह अंसर आजाएगा इसके पहले भी एक 0 बढ़ा देते हैं जिससे कि यह थोड़ा सा सुन्दर लगे समझ में आया ना सबको समझ में आया तो फटा फट सभी साथ ही जल्दी से सेशन को लाइक कर दीजिए देर मत करिए आपकी भी अपनी जिम्मेदारियां होती हैं कि आप लोग कलास को जादा फे जादा सेयर किया करें और लाइक किया करें अगर आपके पास दो मोबाइल है आपके यहां वाइफाई लगा है इंटरनेट की समस्या नहीं है अगल बगल में एक आत मोबाइल पड़ा है कोनों सो रामोफ हिला के तो उसके में भी चला दीजिए जितने ज्यादा लोग देखेंगे उतना अच्छा रहेगा हमारे लिए और आपके लिए भी ठीक है तो यह आपके जरूर करें आप लोग जिसके पास चांस है ऑईए आप इनको कर लेते हैं देखिये आपको पता है कि जो यह नंबर यहां पर दीख रहे हैं दो सातियों जो बरियet मस होते हैं आपको पता है गुडा करने पर इनकी घाते जुड जाती गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है इनको आपस में मल्टीपल करेंगे तो इनकी जो पावर हैं आपस में एड हो जाएंगी तो यह 4 x का पावर माइनस का 5 और यह x का पावर जो 5 है वो इसमें जुड़ जाएगा तो साथियों प्लस माइनस क्या होगा जीरो हो जाएगा यानि 4 x का पावर 0 बहुंद कितना बोलो 0 होगा की एक्स होगा यक्स की पावर 0 कमान क्या होगा पता है कि मैं बता दूं अगर कोई भी वरियबल है जाहें A है B है C है D है Y Z X P Q 26 लेटर जो होते हैं न कोई भी है हमेशा उसमें अगर वरियबल की घाट 0 है तो उसका मान 1 होता है इसका मान 1 हो जाएगा यह 4 इंटू 1 एकक्वल 4 आंसर आएगा जो फोर एक्स बतारा कोई ना उसका गलत है फोर एकस नहीं होगा यह गलत है तुड़ा सुधर जाईए समल जाईए थोड़ा सा आगे बढ़ा जाए तो यह भी हो गया इसको भी मिठा देते हैं लिख लीजिए जल्दी से उसक्रीन साथ ले लीजिए मैं सामने से गुम सुदा हो जाता हम साइड में चलो कि अ ओके ले खेर लेगे मै competitive आ जीन का यह आजकल फोटो का चलन है इस देश में इसलिए मैं ने अपना भी फोटो की चाया चलो अब पता नहीं कोनों खीचा की नहीं की कि यह हो गया अब इसमें आते हैं इसमें देखिए तो कई तरह के लोग हैं इसमें यक्स अगर आप देखो तो उपर भी है निच्च भी है जितने लोग उपर उठते हैं ना उनको लोग टांग पकड़ के नीचे खिचते हैं लेकिन कोई उपर नहीं बढ़ाता किसी को तो वह इसे यहां पर कुछ है तीन बटा पांच को ऐसे लिख लिजिए इन्टू यक्स का पावर फाइप यहां पर वन है ना गुडा करने पर घाते जूड जाती हैं तो यह जूड जाएगा और इन्टू यह निच्चे वाला जो है वन अपान यक्स का पावर 6 ऐसे ही रहेगा ठीक है इन्टू कितना आएगा 55 जाए फिर इन्टू कितना आएगा 55 यानि पचपन अब आव देखो यक्स का यह 3 है यह अब इस्के है यह फिर फीडिसे आयेगा तो 5 11 आयेगा यानि 13 33 आयेगा अब क्या करें बंदर जैसे ही पैदा हुए तो क्या करें कुछ लोग तो होता है वह भले बंदर बंदनी जैसे दिखें लेकिन वह इतना मतलब जैसे लगता है कि अभी उतर रहे हैं अब पता नहीं क्या क्या पोट आ जाता है कभी जाके देखिया आप ब्यूटी पालर के अंदर ऐसे लगता है कि आप बूत को इंसान बनाने में लगे हैं लोग आप कुछ लोग गरी आएंगे मुझे पता है इसको कर लेंगे आप लोग अभी कौनों कह रहा था कि जल्दी जल्दी पढ़ाइए जल्दी जल्दी पढ़ाइए देखो भया जिनको जल्दी थी वो चले गए यही तो मेरी आदत खराब है मैं जल्दी नहीं पढ़ाता हूं मैं बहुत आराम आराम से प्यार प्यार से दीर दीर पढ़ाता हूं हूं कि देखिए मज़ा आने लगी ना इनमें भी ऐसे ही कुछ है इसमें भी बहुत सारे जो नमबर एक दूसरे से सिंपिलिफाई हो जाएंगे कट जाएंगे देखिए कैसे ज़े भाइरुक जाब आई साथियों अगर इसको आप देखिए तो दो से यह कड़ जाएगा तो दो चंग बारा बैए मूना बनाओ इधर देखे भी जाओ साथ साथ में और फिर यह आपस में मल्टीपल होंगे गुड़ा करने पर घाते जूड़ जाती हैं मैंने कहा था ना जब लोग स्कूल कालेज में पढ़ते हैं कहीं कंपनी में जॉब करते हैं कहीं भी कुछ करते हैं अगर वहां पर दो लोग ऐसे होते हैं जिनकी बात व्यवहार मिलती कुछ देखने में सकल अच्छी लगरी तो उनमें दोस्ती हो जाती है फिर दोस्ती किसमें बदल जाती है आप लोग बताओ मतलब समझे रहों फिर दर्द दिलों के कम हो जाते और मैं और तुम अगर हम हो जाते तो फिर यह हम हो जाते हैं कहने का हमारा यह मतलब है कि यहां को या उनकी गहाते भी वराबर तो यो जूड़कर एक बन जाते या दिथ माने का नि में और तुम मिलकर क्यल । बा करें है बादार स्कूबज अब कि यह समेज़स्दार और करने पूछ घुनES जानते हैं जो खानए अच्छी बात जानना चाहिए तो यह घात दो है यह कितना चार है तो यह जूड़ जाएगा अब यह जो दो जगा थे ना यह एक जगा आ जाएंगे एक में हो गए और यह इंटू वन अपान यक्स का पावर शिक्स ऐसे लिख दिया जाएगा इसे नहीं और यह कितना बचरा छे आइसे फाइनल में यह यक्स का पावर शिक्स हो जाएगा उन इंटू उन अपान यक्स का पावर शिक्स और यह च्छी वैसे बच रहा था यह एक्चुली क्या होता है न भाई इनका रियल में समझ लीजिए बाकित मैं काट तो सकता हूं अगर काट दूं तो अलग बात है इनका मतलब यह होता है कि यह यक्स का पावर इधर आजा इधर आजा जैसे वन अपान यक्स का पावर तू लिखा है इसको हम इतना लिख सकते हैं जानते होगे नहीं बताओ लिख सकते हैं तो अगर हम इसको ऐसा लिख सकते हैं तो यह नियम इनके लिए भी तो रहेगा इनको ऐसा लिख सकते हैं लिख सकते हैं ना तो हम क्या करेंगे इनको तो चुपए इसे लिख लेंगे और इनके पडोसन जो है ना इनको इनके बगल मिलाके इसे लिख देंगे समझ गए और फिर यह 6 जो है ऐसे ही रहेगा अब फिर वही चीज होगा जैसे मैंने यहां बताया था मैं और तुम मिलके हम हो गये तो यह लोग भी हम हो जाएंगे और यह क्या है प्लस माइनस है जब दो असामान लोग आपस में मिलेंगे तो क्या होंगे यह बरबाद हो जा देखो छे और प्लस यह माइनस का छेग यह घाते घाते जुड़ती है गात घात जुड़ती है बस इन्टू छे यह थोड़ा मैं डीटीयल में कर दिया नहीं कि में खटम तुम्हें कर देता इसको खटम तुम्हें उपर ही कर देता इसको में डीटियल में इसलिए बताया कि आप लोगों को मालूम हो जाए वास्तों में यह होता क्या है होता क्या जैसे देख्यों वो गाउं में सरकस में आता है बंदर यह नचाने वाला तो वो क्या करता जैसे जैसे बोलता बंदर वईसे वईसे करता है मालूम है कैसे करता ह गाव में जो लोग बैल के आते हैं नंदी बैल भधा भैई आप धुर्णिक ध्रदी्य सफभ एक मजदार ? मतलब लोग समझ बैल कितना समझ्दार हैं जए मैं उसमें कुछ होते हैं हम्मांने हैं ङुसे होतेح कुछ क्या होते हैं रसी पकड़े रहते Cherokee वाली वें भानलान रहते थे तो आईसे हळास कर देंगे ना भलाना तो कुछ époसी कर देंगे और वहीं सारह समझ आते वैसे वह बंदर वाले होते हैं वह देखो मैं Trins रहते ना सिक्साइब पर इनको आइडिया हो ताने कि फोता कैसे तो एसे यहां पहले काड़ता तो तुम्हें लगता कि है व्क का यह सई-साहिए अईसे हो रहा है जब कि वास्तों में इसकी कहाली नीचे तक आया आपको मालूं साधार इसको थोड़ा महाँ आगे बढ़ाएंगे कि यह एक्सक पावर किटना माइनस भाई घड़ जाएगा इंटू छै कर यह भी बताया था किसी भी वर्येबल की घात अगर जीरो होती तो उसका मान एक होता है तो यह कितना वाइगा वन इंटू छे बराबर छे हो जाए तो अमझे रहा हो कि नी हो गया क्लियर तो यह मुझे लग रहा है कि बंद किया जा रिवीजन ही तो चल रहा है कि और पढ़ाया जाए मज़ा तो मुझे लग रहा है क्योंकि है ये देख रहें लेकिन देख तो रहे हैं कुछ ना कुछ अच्छा यह यह वातायाँ आप लोग सकता लीटर में कितना माल होता है यह एक लीटर में कितना मुन होता है इतना होता है आप कुछ पूछेंगे औरल में यह फालतू का स्याही काहें खराब करें चलो बताओ एक लीटर में कितना एमेल होता है एक दूसरा कोश्चन बताइए दूसरा कोश्चन बताइए बताइए इमांदारी से बताइए और बड़ा पतरनाक टाइप का है बताइए पाँच रूपया का रूपया का चिन है दुबारा मत पूछना क्या है पाँच रूपया का तीन सो पैसा यह बाई ऐसे लिख लो पैसा इंगलिस में यह कितना परतिसत है पाँच रूपया का तीन सो पैसा कितना पर्सेंट है पूनम जी बताइए डॉली एकजाम में टीटियल में लिखा होगा या डारेक्ट अंसर कर सकते हैं जी बिलकुल जो मैंने इतनी बड़ी वजाई किया इतना नहीं करना परिक्छा में वहां से आप कार्ट के डारेक्ट लिख सकती है चाल लाइन के पहले अच्छा आप लोग वजाई का मतलब जानते हो कि नहीं को थोड़ा थोड़ा बात करने मज़ा आती कलास में इसलिए मैं बोलता हूं ऐसा लगता है कि आप लोग को भी बोर ना हो कुछ लोग बढ़के महत्मा होते हैं ग्यानी होते हो गर क्यान अब लोग छोटे थे ना साम के टाइम आपको मालूँ नदें गावली में कहां जाते हैं कि जाते तो तो क्या दीखता था अगर अंधेरा हो गया हलका हलका तो अइसा लगता था कि खेते को इस पार बूद बढ़ा दिखता था अवास्तों में होता क्या था मदार का होता था या बर्कटा बाइर होता था जाड़ी टाइप कुछ ने कुछ रहता था साम के टाइम दिखता नहीं तो बड़ा डर लगता था कि जब हम लोग बड़े-बड़े हो गए ना कि अब यहां वास्ताओं के भूत खोपड़ी बैठे रहते रात दिन तो यह सब क्या होता है मन की एक समझ की कमी होती बस अब यह और बताएंगे बूत वाली बात लेकिन पहले का क्लास देख लीजिए कुछ लोग तो डरने लगे होंगे भाग गया होंगे उटके मामीक पास अरे यह तो बूत वाली कानी शुरू हो गई तो यह पांच रूपया हां यह तीनौ पैसा वास्तों में यह तीन रूपया है ठीक है क्या है वास्तों में यह 3 रुपया है क्योंकि एक रुपय में 100 होता है तो 300 इस्तिती में अगर करना है तो क्या करोगे ऐसे इस्तिती में दिया मेन जितना को मतलब निकालना है उसको लिखोगे और उसको हंड्रेड से मल्टीपल करोगे सौ से ठीक है और जो पुडांख है उससे भाग कर देंगे क्लियर यानि 5 से बस कर लीजिए हो गया अंसर आपका भाई लडाई जगड़ा ना करो तो यह तीन रुपया था पांच से निकालना था हम इसको कट देंगे पांच दूना दस बराबर साथ परफेंट कितना है साथ परफेंट अरे थोड़ी तो सरम करो भाई जो पंदरा पंदरा परसेंट बता रहो यह बताओ कैसे होगा आखिर तीन रुपया है वैसे थोड़ी कि अगर अगर पांच रुपया का आधा करेंगे थाइओ रुपया होगा अधा का मतला पचास परसेंट लेकिन वी ज्यादा है थाइए थाइए ने तीन रुपया है तो 60% सही है अगर कोई कहें पंदरा परसेंट या 10 परसेंट तो बैवकूप है वह तो देखो लड़ाई जगड़ा ना करो यार आप लोग को के यह कौन कौन सुरूख यह सूपरिया इनको पांच मिनटने लिए बलोक करिए आप लडाई जगडा दागैने दिह लोग बबरबस प्र homura मुव Kings कुम नहीं मारने माला त्पों मजा दिया है तो अगर कोई जगड़ाए बोल पापा अगर आये कहीं से तुम बैठेव पढ़ नहीं रहो तुमको लगे सुनाने चार बात ममी पीछे से आई अरे मारे नहीं पापा दूड बजाए दे अईसा नहीं करना चाहिए अगर कोई किसी को बोल रहा है समझा रहा है तो आईसा नहीं बोलना चाहिए उसे याद आ आई यहां पर थोड़ा थोड़ा चल रहा है कि दो लोग आपस में बहास कर रहे थे तीफरे लोग उसमें कूद पड़े चौथे लोग में लड़ाई हो गई गाली गलोच होने लगी तो ठीक है यह बाई लड़ाई जगड़ाम कुछ मुझे समझान नहीं है कमेंट देख रहे थे आप लोग कर लेंगे ना एक और बताईए फिर इसी पर बताई दीजिए जब आप लोग आये ही हैं बता दीजिए बहिए बताईए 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 एक और है बताईए 15 र 15 रुपए का 80% कितना होगा कि बोलिए देवी दीन यादो पारस निगम प्रीती मस्ती मेवाती सौंग राइट बात है सर अब मुझे यह नहीं समझ में आए इनका नाम है इतना बढ़ा या इसमें कुछ भाग कमेंट कभी है सुप्रिया अभी गाली दे रहे यह पानी पीपी के अभी क्योंकि वह बलक कर दी गई पांच मिनट के लिए और एक उसकी जो सहेली थी लड़ाई कर रही थी दोनों लोग दोनों लड़ जगड के आजाए गिर्रा गिर्रा के देखो कौन जीता है अब रिजल्ट लिए जो जीते का बताना जरूर क्योंकि देख तो रही हो तुम लोग कमेंट नहीं कर पा रही हो बस पंदरा रुपए का क्या करना है असी परसेंट निकालना ना साथियों तो का का मतलब होता है गुडा 80% तो 80 से क्या करेंगे गुडा करेंगे और परसेंट हटाएंगे यहीं करना होता है यही करना होता है एक जीरो से कट गया अब यह भी हम काट सकते हैं किससे अजीब टाइप का यह का मुझे लग なए यह परसेंट में नहीं आएगा गदो empezar में नहीं आएगा पंदरा रुपए का ऐसी परसेंट भाई आएगा तो कुमHH 올라fin की क्योंकि 80% का भी होता है ना कि चलो करना तो पड़ेगा ना चार से कार दो चार दून आठ एवाई रोक के दो से कटेगा दो चौक आठ दो पंचे दास ठीक ठीक है साही दिसा में जा रहा है पांच से कार दो पांधियें पंदरा दीन चौका बारा तहीं है रूपया साथ रूपया बता रहे हैं और उनका गलत गलत इसलिए है क्योंकि 80% भाई 20% तो बच रहा है थोड़ा सा बच रहा है तो पंदरा के काफी करीब है तो होगा नहीं है और यह पंदरा के दिल में बसा हुआ एक दम जश्ट पास है में तो यह सही है कि आया समझ में आया समझ में थोड़ा बहुत आया यह आपके पेपर में आ सकता याद रखना क्योंकि इस तरह के कुश्टन हैं आपके अध्याय नंबर 45 में ठीक है कन्वर्जन वाले हैं तो चाहें वह रूपया से पैसा वाला आजाए यह डेसी मीटर सेंटी मीटर वाला होई फिर चर्चा करना दो लोग है सुनती आओ अमरे तुस्यले बसवाइस नहीं आवाना है तो हम सब कहले होई लेकिन तो आलोग कत अच्छा रहा हुए कि यह कौन मुसीबत आ रही हम तो आगया न यह लोग आप लोग जो है न इसको कर लेना तब तक आप लोग मुझे एक जबाब दे देना फिर बढ़ता हूं 0.36 है 0.072 है इसका मान कितना आएगा बताओ देखे कमेंट में अगर हम देखें तो जीपी बर्मा जी जुड़ चुके हैं फराना अंसारी अजय सुकला आयूसी राजपूत मोनिका सोभित रुची साक्या पूजा मौर्या रतनाकर मोनिका यादो मोनिका सिंग और अकांचा अंकित अंजली बर्मा और क्रिफना सिंग नामे नहीं बोल पा रहें फूजा मौर्या सबी को गुड़ इबनिंग बेरीबेरी गुड़ इबनिंग लेकिन आप लोग कलास को लाइक कर रहे हूं इसका जबाब आप लोग बताना मोनिका जी रादे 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 बलेकिन अब कडास में आजा बही चलो हो गया अब सुनिए एक सवाल है छोटा सा है नन्ना सा है अब सुनिए अरे मिल जा तब तो सुनिए पता नहीं कहां गायब हो गया हम मिल गया समी करन दो यक्स स्क्वाइर प्लस वन इक्कोल 33 यह आपको सीखना चाहिए पता नहीं आप में है या नहीं है अगर इसमें यक्स का मान कुछ दिया हो कुछ नहीं दिया बहिया यक्स बराबर निकालना है क्या आप लोगों ने यह टॉपिक पढ़ा है कि नहीं बिभा पाठक अबिसाखा हाँ सबका कमेंट आ रहा है अरंजन रहा है आकास पांडे ठीक है इसमें यक्स का बैलू आप लोग निकाल लेंगे बहुत छोटे छोटे टॉपिक है डियलेड में वैसे यह बीटीसी यानि डियलेड पर आधारित कलासे हैं जिनको बेसिक सीखना उनके लिए तो संजीवनी है एकदम यह यह मत सोचना कि यहां बैनर अलग लगा है चलो सबसे पहले यह बैरियबल के साथ में जो है उसको लिख लेते हैं देखे इधर साइट 33 है यह नंबर के साथ यक्स वाई कुछ नहीं लगा है इसको इधर भेज देंगे तो यह माइनस में हो जाएगा अब यह यक्स का साथियों ऐसे छोड़ देंगे इसको घटाएंगे तो 32 है यह दो इधर साथ गुड़ा में है इधर आएगा भाग में हो जाएगा तो यक्स का स्कॉयर हो जाएगा फाइनल में 16 समझ में आया साथियों अगर इधर स्कॉयर लगा है न एक बेसिक नियम होता है जो आप लोग जान लीजिए इससे ज्यादा जानना जरूरी है नहीं वैसे तो दोनों तरफ क्या करते हैं इसकॉयर करते हैं डीटियल में जाता है बस आप इतना ही जानों कि यह प्लस माइनस फोर आजाएगा समझ में सभी को अकांचा जी आ रहा समझ में वन्सिका कुश्वाहा आ रहा है पारस निगम सबको समझ में आ रहा है बुजारा अगना बुजारा भई लिख लीजिए चाप लीजिए फटाफट आप लिए यह मुझे मालूम है कि यह टॉपिक में पढ़ाता हूं तो लोग भाग जाते क्योंकि इसमें मजा आती ही नहीं नहीं आती है यह थोड़ा कठिन पढ़ जाता है यह कौन है गुलब्बो बोल रहा वही का चाहते हूं आप लोग ना पढ़ाएं तीन बटा पांच वा साथ बटा नौ में कौन बढ़ा है बता इनमें कौन बढ़ा है यह रिवीजन हो रहा है तो कई टॉपिक के कुश्चन इसमें आएंगे अलग अलग कई टॉपिक के आएंगे इस तरह के पहले और कर लीजिए यक्स के मानवाले फिर आगे बढ़ते हैं दो यक्स का इसक्वाइर इक्वल पचास तो यक्स का मान इसमें कौन बताएगा कौन बताएगा कितना आएगा जरह सोच और बताओ कि एक और आगे बढ़ें कि देखिए इसमें अगर आप लोगोंने कुछ कुछ पढ़ा होगा तो आपको समझ में आ रहा होगा नहीं पढ़ा होगा तो नहीं समझ में आ रहा होगा लेकिन मैं सब बताऊंगा इसमें क्या करते हैं साथियों जो यह दो यक्स का स्कॉयर लिखा है ना इसमें से यक्स का स्कॉयर ऐसे लिखेंगे यह पचास लिख लेंगे इदर यह गुड़ा में इधर जाएगा भाग में हो जाएगा तो यक्स का स्कॉयर इक्वल कितना हो जाएगा 25 कि समझ में आया यह अकांच्हां की त्यादो जो है इनको ब्लॉक कर दीजिए इनको तुरंद ब्लॉक करिए इधर से स्कॉयर हटेगा इधर वर्गमूल आ जाएगा ठीक है तो यह प्लस माइनस पांच आ जाएगा नेहा बर्मजी आ रहा समझ में सबको समझ में आया भाई मोहित अंकुस आया लिखिए च्छाप लीजिए अब देखें होली का महौल चल रहा है बच्चे कम जुड़ें मुझे मुझे पता है अधिकांस कुछ लोग भाग गये उनके घर में इंटरनेट है नहीं है लाइट बिजली है नहीं तो दिक्कत तो है है जो पिल्ला जैसे मूँ बनाया रहा ना आई थे उम पिल्ले बने रहोंगे क्योंकि तुम पढ़ तो रहे नहीं हो मज़ा ले रहे हो बस इन दोनों में कौन बढ़ा है अब इस टॉपिक पर चलते हैं क्योंकि मुझे लग रहा है कि मैं कौन सा टॉपिक पढ़ा हूं वही प्रेक्शन वाला पढ़ा हूं या यह एक्स वाई वाला यह पहले ही सीम चलते हैं हाँ तो इसमें मैं बड़ा छोटा की बात तो करी रहा था साथ साथ में यह कितने पढ़ के हैं यह भी आपको ग्याद करना है याक्स प्लस टू याक्स प्लस नाइन यह कितना पढ़िये बिंजक है एक पदिये दूई पदिये या तीन पदिये बताइए एक पदिये है कि दूई पदिये है कि तीन पदिये है भाईया हम इंगलिस में का बोलता इसको यह फर्स सब्रेश्टन पढ़ाया गया बहुत अच्छे बेरी गुड चलिए आईए आगे बढ़ते हैं एक यह हो गया एक यह भी बता लो फिर इसी में लगे हाथ यक्स अपान फाइव इंटू यक्स प्लस फाइव यह कितना पदिये है भाई ओंपरकास और आठी जी आईउसी कृफणा देखे मैं बताता हूं साथियों यह कितना पदिये बेंजक है इसका निर्धारण बीच में लगे हुए प्लस या माइनस के चिन से होता है कितना पदिये बंजक है बीच में जो प्लस या म साइन लगा होता उससे इसको हम समझते हैं कि ये कितना पदिये है लेकिन लेकिन एक चीज ध्यान रहे अगर बीच में प्लस या माइनस लगा है और वो पद आपस में जूड़ जाते हैं मतलब, दो जूड़के एक बन जाते हैं जैसे मैंने एकजाक्पल बताया था कि दर्ध दिलों के कम हो जाते मैं और तुम अगर हम हो जाते हा मतलब दो जान कैसे सुने नहीं हो पता नहीं जाद़ा तो उसमें मुझे आता नहीं है छोड़ो उसको जाने दो तो ये दोनों जुड़के क्या हो जाएंगे ये दोनों जुड़के एक हो जाएंगे तो ये दो एक तीन यक्स हो जाएगा और ये पलफ का 9 इस लिए कितना हो गया तीन लोग थे दो लोग जुड़के एक बन गए तो दूरी लोग बचे लेकिन जिन लोगों में दर्द दिलों का कम हो ही नहीं रहा है वो जुड के हम होंगे ही नहीं जैसे देखो इसमें इसमें देखो जैसे यक प्लस वाई प्लस सेबन आप कहे दो यह भी जुढ के हम हो जाएं तो कहां से होंगे कहां से होंगे बंदर ओर बकरी के जोड़ी कहां लगेगी नहीं होगा यह दोनों नहीं जुढेंगे तो मतलब समझिये जुढेंगे कहां जब variable समान होंगे एक परकार से सजातिय पद होंगे मैंने एक्जामपल बताया था जब पढ़ाया था सजातिये पद मतलब ऐसे समझ लो कि आप स्कूल कालेज में हो आफिस में हो कहीं भी हो आपके जैसे कोई विप्रित लिंगी आपकी कोई मित्र बन जाती है या बन जाता है कब जब आप लोगों में कुछ चीजें मैच करती ह है मतलब सोच बिचार बात बयुवार उठक बइठक एक दूसरे को पसंद आ रहा है तब ही कुछ होता है ना समझ रहो कि अब सोचोंगे कि यह सब कहें बता रहे हम यह सब इसलिए बता रहे हैं क्योंकि इसमें जो सजातिये पद होते ना उननमें भी कुछ ऐसे ही होता पह भावार Ónie चाहिए अगर उड़ जाते हैं फिर केलिए अगर ऐसा नहीं तो तो पर इसे हिसे ही था हुआ है एक सिसमें भी था टेल्श द्रीकिन यहां यह नहीं यह अलग अलग जाती कि हें यह पर से परजापती आदू स्षीन स्योड़ जी की बात नहीं हो रही इनकी कटेगरी होती चर्म है ऐसे आप समझे लो ठीक है यह मैत की भासा है कि यह नहीं जूड़ेंगे अपस में यह तीन पदिये बंजक हों गया नहीं हम लिखेंगे भी तो यह अगर कोई जबर जस्ती आंसर लिखने के बोले तब इतना ही होगा इतना ही होगा ठीक है लेकिन अगर इसमें थोड़ा अंतर आ जाए मानलो कि वक्त के साथ साथ यह बदल लिये अपना और यह दो एक्स और यह सेबन या फिर यहां से यह दो भी अटा दो अब बताये यह कितना पति यह बंजक है और यह कितना पति यह बंजक है भाई देखो यह याक्स है यह बीजस ही है तो दोनों समान जाति के हैं सजातिये ना घाते मिवी बराबर है न में यह दोनों जूड जाएंगे तो 2-1 दनसाद समझ में आया ना आया समझ में सबको छापलो फटापट यह होते हैं एक पदिये और दुई पदिये बंजक अब यह चर्चा तो वह इसे लटके हैं उपर यह कितना होंगा भई यह कितना पदिये है चोच के बताओ अंजली बर्मा, आयूसी, सालू, मोहित, सालनी ठीक है सबका कमेंट आ रहा है ओके हैं सब कुछ चलो आगे बढ़ते हैं हो गया लिख लिए अप लिए चलो तो यह कितना पदिये है भईया इसको यह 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 बचा है अभी दो पदिये है पंकर जी बता रहे हैं सूरज, कृषणा सिंग, रूची साख्या, बिमले स्राज, बीभा पठक और पूजा मोर्या और भी बहुत से चात रहे हैं जो कमेंट कर रहे हैं लेकिन वो बुड़े हो गएं देरे मतलब पुराने हो गएं, इंगलिस में ओल्ड बोलते हैं न चलो तो एक ठीया और बताईए तीन यक्स का स्कॉयर अपान फाइब इंटू यक्स का स्कॉयर प्लस वन अपान थ्री और प्लस का वन यह कितना पदिये हैं बता रहा हूं देखो, इन में क्या करेंगे यह यक्स अपान फाइप ऐसे लिख लेते हैं इनका गुड़ा अंदर में करेंगे तो यक्स हो जाएंगे पहला ही स्टेप हो गया बीच में प्लस का साइन है अब इस पूरे का गुड़ा पाँच में भी करेंगे यही तरीका है समझ में आया अब यक्स का यक्स में गुड़ा करोगे यक्स का स्कॉयर नीचे फाइप और यह पाँच से पाँच कर जाएगा यक्स अब इनको क्या करेंगे जोड़ घटालो चाहे तो फिर भी कुछ होगा नहीं अगर हम पद की बात करें कितना पदिये बंजक है तो यह दो पदिये ही है यह दो पदिये ही है चाहे तो तिर चामरिचा गुड़ा कर लो तो कोई फरक नहीं पड़ने वाला है यह कितना पदिये है आयूसी जी कमेंट आ रहा आपका यह कितना पदिये बंजक है जाता देर मुझे लगता है क्लास को नहीं पढ़ाना चाहिए ना इसमें वैसा इसमें मजा नहीं आरी लोगों को मजा जिसमें आती चलो वो करते हैं इसको आप लोग बताना ठीक है यह रिवीजन हो रहा है यह मत घबराना कि यह तो थोड़ा थोड़ा बदल रहें टॉपी का लग अलग यह रिवीजन हो रिवीजन में हम कहीं से भी कुछ भी पढ़ा सकते हैं कहीं से भी कुछ भी यह बताओ एक सरकल है इसकी त्रिज्य मानलो 14 सेंटीमीटर है तो इसकी परिदी कितना होगी सरकंफ्रेंस यह 14 सेंटीमीटर है तो परिदी कितना होगी सोच के बताओ कितना होगा देखिए ज्यादा देर इसको लोग देखते नहीं है चुकि कलास तो खतम हो गई है तो इसमें मज़ा लोगों को आती नहीं है सोचते हैं किसा पढ़ा तो दिये हैं फाल्तू में फिर से पढ़ा रहे हैं लेकिन मुझे पता है घर पर वैसे भी नहीं पढ़ोगे गर पर वैसे भी नहीं पढ़ने वाले हो चलिए इसका जवाब अगर कोई दिया है तो नरेश जी ने बताया है सूरज और रूची साक्या सिवानी परवेज और अंसारी जी ने भी बता दिया है तो परिधी का सूत्र होता है साथियों जिसे सरकंफरेंस बोलते हैं इंगलि यह कड़ जाएगा कि यही तो होता है न कि एटी एट एटी एट सेंटीमीटर आएगा कि एटी एट रतना सोनकर का सही है रतना सोनकर ठीक है बेरी गुड यह जो लोग अठाइस बता रहे हैं वह कहां से आये कौन से दुनिया से अब तक मैंने कलाफ नंबर 32 तक पूरा पढ़ा दिया है 32 नंबर कलास तक आपका सिलेबस खतम हो गया था 33 नंबर कलास से रिवीजन चल रहा है बढ़िया करके पढ़ाएं मतलब कमाल के हो यार तुम तो पता नहीं कहां से आ जाते हो वो कौन सी संख्या है जिसको उसी संख्या से गुड़ा करें तो 25 हो जाएगा बताओ बहुत छोटा सवाल है वो कौन सी संख्या है जिसको उसी संख्या से गुड़ा करें तो सेसफल ओ सरी हाँ गुड़न फल 25 आए यह सब युगंडा से आये हैं हाँ लग तो मुझे भी राय आये कहीं बाहरे से अच्छा यह बताओ यह बताओ भई अज सेबन में कौन सी संख्या जोड दिया जाए कि जीरो आजाए इस सवाल का सबसे पहला जबाब आया था अनुपा मौर्या का और लिंबो दूसरे नंबर पर थी या थे पूजा मौर्या तीफरे नंबर पर थी अंजली बर्मा अनू आयूसी फराना और ओम परकास सिवानी सभी उसके बाद में मैंने पूछा है आप बताओ अनुपाम का अंसर इसमें भी सबसे पहले है लिंबो फिर दूसरे नंबर पर हैं और यह अंजली जी तीफरे नंबर पर हैं इनका तो गलत हैं यह कुश्चन मुझसे मेरी जिंदेगी में बहुत अच्छे जगाह पर बहुत मतलब पहला प्रफन था आपकी जनकारी के लिए बताओं कि पीवी आरे स्टडी चैनल चलाने से पहले आज के लगबग 6 साल पहले की बात है मैं एक स्कूल में पढ़ाने गया वह प्राइमरी तो कुछ नहीं पूछा बोले हाँ ठीक है आप अच्छे लगते हैं अच्छे लग रहें आचार बिचार से भी आप पढ़ाईए सब ठीक है लेकिन गारजीयन आए थे वह कहरें अच्छा आप पढ़ाएंगे मैंने का सोच तो रहें तो कर अच्छा सवाल बताओ कि दो में अगर किसी संख्या में अगर कहा जाए कि क्या जोडें कि जीरो आजाए तो वही मैंने आप लोगों से पूछा कि मुझे याद आ गया था इस संख्या जोडेंगे समझ रहो ना कि अगर जैसे कहा जाए अगर कलास में एक लड़का जो नालायक टाइब का पढ़ाई लिखाई बिल्कुल नहीं करता है और उसको क्या ऐसा किया जाए कि पूरी तरह बरबाद हो जाए तो उसी जैसे एक नालायक उसका दोस्त बन जा कि समझ में आना कि यह रिवीजन क्लास है इसमें ज्यादा कुछ करना तो है नहीं मुझे लग रहा है कि अब यह क्लास बदल देना चाहिए जीरो पॉइंट जीरो वन इसका घानमूल बताईए कितना आएगा घानमूल कितना आएगा जल्दी करिए फटा फट बताते जाईए आप लोगों को बहुत सारी चीजें पढ़ा होगा ना आप लोगों ने गटाना नहीं है जोड़ना है अकल के अंदे पुष्चन ही वैसे ही था चलो एक और आजाओ पांसो बारा अरे यह तीन लगाओ तीन कितना आएगा परगति सर्माजी वन नहीं आएगा वन नहीं आएगा गलत है जो वन बतार उनका गलत देखे इसमें एक्चुली हम यह कर सकते हैं अगर इनको इमांदारी से लिखे नीचे बिना कुछ करें इनको हम वन अपान वन थाउजंड लिख सकते हैं लिख सकते हैं न भाईया और हम सब को पता है तुमको पता नहीं पता है कि एक हजार का घनमूल दस होता है वन थाउजंड का घनमूल दस होता है न होता है न और वन का घनमूल वन ही होता है तो हम फाइनल वे वन अपान टेन बोल सकते हैं और अगर इसको हम बदल लेंगे तो यह इसे आ जायागा बस इसकी सकल देखो अच्छा हो गया न समझ में आया यह तरीका है इस तरह के हैं अगर वह बिल्कुल फ्री पढ़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अभी तुरंद कर लें भूले नहीं क्योंकि सुब काम में देर ही नहीं की जाती है कि अगला वाला बताईए कि उद्धर है ना ठीक है है इसमें भी कुछ ऐसे ही करना है समझे यह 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 पांचसो बारा एफे लिख लेंगे नीचे 1000 कि वर्गमूल का चिन लगा देंगे अब 512 का वर्गमूल 8 होगा इसका वर्गमूल 10 होगा बही आठ ठाई 4452 होता है न यह तो आपको मालूम होना चाहिए न होना चाहिए न तो यह बराबर कितना हो जाएगा 0.8 एक चीज आपको पता होना चाहिए कि जो 8 का घं है वो 512 होता है सही बात बोल रहा हूं गलत है यह न यह चीज आपको आनी चाहिए साथ का घं क्या होगा 343 है नौ का घं कितना होगा तो अगर आपको घं याद है तो आप घं मूल निकाल लोगे बिना कुछ करे अगर तो को नहीं पता है कि यह इसके बराबर होता है तब यह जब मैंने आठ लिख दिया तो तुम इसी में बहोस हो जाओगे कैसे आ गया कैसे आ गया खिर कैसे आ गया कि अगर अगर लिख लीजिए फट फट लिख लीजिए अगर अगर आप में जाके जौइन करो यहां पर नहीं समझ में आ आ रहा है आगे और पढ़ाया जाएं कि इतने याद करें याद रहना चाहिए यह इतना याद रहना चाहिए तो भाई अठारा का वर्ग कितना आएगा यह सब याद रहने चाहिए आपको कम से कम 30 तक तो यादे कर लो जैसे हम लोग कहते नहीं कि चलो दूइ कवर्ग बताओ तो सब बता देते ना अगर पूछा कि चलो भाई यह साथ का बताओ तो साथ का 249 वैसे यह सब भी आना चाहिए आना चाहिए कोई बुराई नहीं इसमें आना चाहिए mathematics की छोटी छोटी बाते हैं revision हो रहा है इसलिए मैं कोई rule नहीं बता रहा हूँ याद रखना अगर आपको rule पढ़ना है इसके पहले मैं सारी कलासे पढ़ाया हूँ वहां जाके rule देख लो सब पढ़ाया हूँ बेहतरीन तरीके समझाया हूँ revision में सिर्फ question होता है answer कम होता है तो कुछ भी करवा सकते है mathematics में से revision करवा रहे हैं तो आपके syllabus में आना चाहिए अच्छा एक ठी आओर बताओ एक आओर बताओ sign 30 degree कमान कितना होता है तिर्कोड मिती पढ़े हो तिर्कोड मिती पढ़े है जिनको नहीं आ रहा न वो रात 9 बज़े लाइफ जरूर आए क्योंकि रात 9 बज़े से मैं 9.45 तक basic वाला बहुत अच्छे से बड़े प्यार से पढ़ाता हूं रात 9 बज़े से 9 बचकर 45 मिनट तक हूं सोरज अजिया खान सर अरे सर कोई पढ़ने दो या क्या कर रही हो ओभाई ना टंकी ना करो कर लो चलो कि नहीं आरहा किसी को इसका मान किसी को नहीं आ सब बताऊंगा यह मान कैसे आते हैं आपको याद नहीं करना है याद मत करना एक भी याद मत करना किसी को कुछ भी नहीं क्यों तरीका सीख लो बस जैसे मैंने कहा कॉस्ट फॉर्टी फाइव कि यह कितना आएगा सीवानी तुम्हारी तो अलग है दुनिया आपनी का साथ हंस का मान कितना आएगा कितना आएगा रुची साक्या अकांछा यादो अनुपम पारफ नेगी ठीक है जैसे जैसे रात बीत रही वैसर संख्या बढ़ रही है पता नहीं सब एक एक नींद सोसो के जागे हैं का या पर यह वो प्राड़ी हो सकते जिनको रातों को नींद नहीं आती है आंकों में नींदे ना दिल में करार और यह आगे क्या यह जितने भी कंडिटेट यहां जूड़े हैं आगे सब जानते हैं क्या चलो ईचिए साथियों यह मान हम लोगों को अक्सर कंफ्यूज करते हैं याद नहीं होते हैं तो आज मैं इनका एक तोड़ बताने वाला हूं बस एक मिनिट के अंदर आप सारे मान्याद कर लोगे या देखो यह हूँ आ गई जंग गई चलो अच्छा ही तो साथियों इसमें इसका माण एक होगा दो फोगा संपarाहा हूं संब्सक्राण कमानत ऑ होता है कि आपका अब और इक है याद होगाए यहाद हो जाता है अभी मैं बताता जाओं देखो सब को याद हो जाएगा बिल्कुल टेंसन मतले ना पाइन कास्ट टेंस से कोसर काट जतने भी होते इनके ना अलोसी परोसन सब आई जाएंगी इसी में देखो कैसे देखो कैसे जुगार देखो क्योंकि इंडिया में लोग जुगार पे ज़्यादा चलते हैं अगर एक लोग की बाइक पिट्रोल खतम हो जाता है ना तो पिछे वाले खाथ पकड़ लेते हैं गिर्रा ले जाते हैं भीना तेल के आओ देखो कई से हाँ यहाँ पर आपको लिखना साइन है थीक है वर आपको लिखना है 0 0 30 45 60 90 कृत अब भिसे आपको क्या लिखना siinä पता है दिच्शे आपको कुछ नहीं लिखनाए आप यहाँ इनकी नंबर करना द्याने ना पहला में क्या करना है कि इस्टेप बताऊंगा सारे माने एक साथ थोक रेट में आएंगे जानते हो जिसमें कुछ बस तू सस्ती मिलती है कि नंबर लिखो जीरो वन टू थ्री और कि यह पहला इस्टेप खतम कि दूसरे इस्टेप में इन सबको फोर से भाग करोगे देखो पडोसी की बात किया तो लोगों को नहीं समझने है अब पडोसन बोल दिया तो लोग इनकी आतमा जग गई हां भाई क्यूं ऐसी क्या अनेरजी मिल गई है पहला इस्टेप में जीरो से फोर तक गिंती दूसरे से अब को फोर से भाग करना है पैसरे स्टेप में इनको सिंपलीपाइई कर लो जो कुछ तुम कर सको जो भी अपकी अवकात है इसमें कर लो ay !! यह कट जाएंगे वन यह त्री आपान फूर यह कट जाएंगे वन को चोथे और लाइस च्टेप में सब के वर्गमूल कर लेना है यह सब थंड़े हो जाएंगे और अंसर में बदल जाएंगे हीरो का वर्गमूल जीरो अब जिनको वर्गमूल भी नहीं आता है वह जां घंगा न आखिए पहले अब रागे क्या कहे हैं उने अब ये क्या हो जाएगा उन कवर खूंप बोसा। नहीं होती है देखाई वागी होने को और सब कुछ होता धर है कर देख़ण डर दो नहीं र्टो कं़िए कि नहींится कैसे मैं कि अगर कि अगर इसको परिख्ञह में करना होगा ना च च oni 2 यह सब्सक्रमें नीजुआ रवाले में सब याद कुछ बोल दिया बूल गया सब पेपर देने जा रहे हैं रस्ते में याद करते जा रहे साइन पर तालिस एक बटारूट दो एक बटारूट दो अब पाता चला लड़ गए कहीं जाके आथ पर बटूर गा तुट टटट गा तब मान भूल गा इसलिए क्या करना है याद नहीं करना है ठीक है समझे गए ना याद मत कर उसे मतलब इसको तो अब सभी कर लेंगे न हाँ एक चीजा और कास वाला नहीं बताया न अब लगे हाथ वो भी बता देते हैं बही पडोसी आगे तो पडोसन ना है ऐसे कैसे हो सकता है तो कास वाला भी लिख लो एक लोग यह बताओ कि कौस वाला मान आप लोग निकाल लोगे कि नहीं कोस वाला निकाल लोगे जैसे साइन का आ गया कि नहीं कि निकाल लोगे न कि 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 लोग हैं बाई कितना समझ जाते हैं लोग बस मैंने एक लाइन बोला थोड़ा सा ये आगे सब जान गए इसमें क्या करेंगे फोर फे नंबर लिखते हैं बता देता हूं सबर करो सबर कर इसमें जीरो से फोर तक लिखे थे ना साइन में इसमें करेंगे वही करम लेकिन उल्टा उल्टा करेंगे ये बस यह यही से कह रहे हो मैत बड़ी वफदार है अब मैत वाला साथ में मिल जाए तो वह हो सकता है जो बोल रहे हो ज्यान कभी बेवफा नहीं होता है हमेंसा वफदार होता है अगर आपने उसे सीखा है प्यार से तब बाकी तो इस दुनिया में तो नहीं मिलने वाला है अब भी पीए हैं यह को नों कह रहे है आप दारू पीते हैं तुम्हें का लग रहा हमारी सकल से दारू पीएंगे तो जो एक खड़ी का है वो खतम हो जाएंगे अब तक लोग सरभदान जली देने आ जाएंगे चैनल पर देखोगे फिर अब इनको हल कर लीजिए वन आया फिरी अपन फोर यह वन अपन टू वन अपन फोर और यह जीरो अब सभी का वर्गमूल कर देंगे सभी का स्क्वायर कर देंगे जितने भी हैं इनका वन आ गया यह रूट थ्री अपान टू और यह कितना आएगा वन अपान अंडर रूट टू यह वन अपान टू और यह 0 कि देखो सारे मान आ गए ना यह आप क्या कह सकतो कॉस्जी रों कमान 0 कॉस्जी इस संभी कमान वन पान टू मतलब रूट में क्मानिक बटाद हो कि डर्में सबका उअर्फ को समझ में जैसे जैसे रात बीतर रही वाय से संख्या बढ रही है। और इसी वजह से मैं कंलास नहीं बंद कर रहा हूं। क्यूं ये जो सब आये हैं ये रात का इला नाम आती वह ही लोग है का हो गया है अच्छा ठीक है साइन काउस का आ गया ना कर लोगे न आप लोग की नहीं है देखिए साइन और कास का अगर मिल गया तो इन दोनों में बड़ा तगड़ा रिलेशन होता है पक्का वाला कि साइन कास की माध्यम से का निकल जाता है मान देखो कैसे यह तैन ठीटा वराबर यह तैन कुछ भी ले लो तो यह सूत्र होता है कि समझ में आया ना है समझ में लिख लीजिए आज अगर मैं आपको एक बात बताऊ ना तो आज मैंने सिर्फ टाइम बिताने की कोशिस किया है कि किसी तरह 45 मिनट हो जाए लेकिन यह नहीं कि मैं बकैती करके किया हूं मैं पढ़ाया भी हूं खूब सारा कहीं न कहीं से कई कई डिपार्टमेंट में आपको ले चला हूं ताइम तो एको नहीं बिताया हूं देखो अब अगर हमें टैन तीस का मान निकालना है टैन तीस का मान निकालना है तो हम साइन तीस और कोश तीसंस का मान रखदेंगे टैं तीसंस का मान आ जाएगा और यह तुम्हें ही लोग बताऊगे जुद्दा चिहार्ट रवबिट के न चल बताऊं 213 का मान कितना है कि 23 का मान कितना है ए अच्छा अच्छा लोग यह पानी है दारू नहीं है हाँ दारू पीके आएंगे तो इसे नहीं बोलेंगे फिर ऐसे बोलेंगे अवतात अला क्वाडर रहा है हो कुछ लोग होस मेराएंगे कुछ लोग बेहोस हो जाएंगे और दूसरी बात यह ना कि मेरी आवाज है इसे निकलती चाहिला फार वह अलग बात है मतलब अच्छी नहीं निकलती सुन्दर वाली कि तो साइन तीसंस कमान एक बटा दो और यह कॉस्टिस क्या होता बया कॉस्टिस वह होता है जो साइन साथका होता है ठीक है यहनि रूट तीन बटा दो समझ में आया ना अब जब जोड़ी जोड़ी दार वाले एक उपर निच्चे हो जाते हैं तब क्या होता मालूम है यह भी जोड़ी में है यह भी जोड़ी में है दोनों जोड़े दार हैं तो इनको बगल बगल लिख देते हैं पहले और फिर मल्टीपल लगा देते हैं अब यह जो उपर थे ना वह निच्चे हो जाते जो निच्चे थे वह उपर हो जाते हैं यह पलड़ जाते हैं तो यह बहुत दो बटारूट 3 इसमझ में आया ना फिर यह दोनों कैंसिल हो जाएगा फाइनल में वन अपारूट 3 बचेगा यानि कॉस्ट 30 कमान कह सकते हैं वन अपान रूट 3 बिमलेस राज अभी तो हुई नहीं है खोज रहें कहीं कोई लायक मिल जाए तो बताना वरना अब तक तो हमें ना लायक हैं मिलें जितने मिलें अब मिलें डेर सारे ऐसा बात नहीं कि नहीं मिलें संटेज में ही होगा इधर उधर करके उसी में के बहुत सारे सवाल करवाएंगे क्योंकि यह बड़ा इंप्वाटेंट और बहुत ही इंट्रेस्टेट टॉपिक है परसेंटेज आप लोग यह बता मुझे द्यान से प्यार से अच्छे से कि 1.5 वह अगर परसेंटेज में कनवर्ट करें तो कितना आएगा बताइए अखिर कितना आएगा अकांचा गंगवार जी बिल्कुल कमेंट आ भंट हॉसलों के तरकस में कोशिसों का तीर जिंदा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ जिन्दगी में लेकिन एक भार सिरफ एक बार फिर सिर्फ जीतने की उमीद को रखना और अगर आप लोग यह उम्मीद बना के रखते हैं तो फिर क्या कहना चालो सिर्फ और सिर्फ रिवीजन सिर्फ और सिर्फ रिवीजन तो यह बताओ 10 रूपया का तीन रूपया कितना पर्तिसद है बताईए जब आप दीजिए तिल्पा केसरवानी जी कमेंट आप कहा रहा ठीक है दो दो कुश्चन एक साथ में करेंगे बस उससे ज्यादा नहीं हां एक ठी यहां भी लिख लो छोटा सा प्यारा सा नन्ना सा यह बताओ भाया कि 980 का अठारा पर्फेंट कितना होगा क्योंकि डील यानी बीटी सी जिसका नाम है क्लास टाइटल थम्नल का उसमें इसी लेबल के कुश्चन है इससे ज्यादा हाइप हाई नहीं अगर इससे ज्यादा हाइप हाई गढ़ड़ आप लोग इतने प्रस्ण मेंने दिये ट्र को लेंगे पकड़ेंगे पर्फेंटेज में चेंज करना है तो पहले इसका दस हमलों अटाएंगे यह पंद्रा बटा दस हो जाएगा आपको मैंने बताया था कि अगर पर्सेंटेज में वदलना है बदलब परतिफात का चिन्ह लगाना है यानी सौ से गुड़ा करना है इ कड़ जाएगा बराबर 150 परसेंट आएगा कि कि इतना आएगा 150 परसेंट सब्सक्राइए गलत है अगर 150 परसेंट का आप मान निकालोगे तो फिर से 1.5 पाजाएगा निकाल के देख लेना अगर कोई डाउट लगेगा तो ठीक है कब यह सब चले गए होली खेलने का मतलब कि जोगे में पगला रहें कोई बात नहीं या याद रखना कि वह क्या पता है परिच्छा जब उती न तरकोई टाप नहीं करता है वही लोग करते हैं जो बिसम परिस्थितियों में भी पढ़ रहे हैं जब रंगों की होली मना रहें न बुआ बती जा भाई या भावी और देवर्भवजाई उस समय अगर आप लोग पढ़ रहे हो न तो यह ज़्यादा बेतर है बाकी करना चाहिए यह सब भी थोड़ा बहुत लेकिन तीन दिन पहले से नहीं इसको करते हैं दस रूपए का तीन रूपए कितना पर्थंट है मैंने कहा था जो आपको दिया रहेगा यानि में मुख्य नंबर उसको हंडेड से मल्टिपल करना है और जो पुडांख है जिसमें से टोटल निकालना उससे भाग कर देना है पस यही तरीका करना था आपको हुआ है को यह कट जाएगा दस रूपया का एक रूपया दस परसंट है दस रूपया दोस परसंट है तीन रूपया चुछ कर रहे ही एक अच्छा ए कि बताव लो आफ रूपया वह कितना परसंट है करके देखो कितना परसेंट है भई बताना करके ठीक है चलो देखे साथियों इसका माना बता दीजिए बहुत हाई-फाई नहीं होगा लेकिन कुईश्चन आज बहुत सारे होंगे कुईश्चन बहुत सारे होंगे आज मिल जा भई मिल जा मिल जा एक और बताइए आप लोग एक डिगरी सेल्सियस में कितने फारे नाइट होते हैं पढ़े हो कि नहीं पढ़े हो पढ़ाया तो सब हो में कि एक बस्तू का मूले बारा सो असी रुपय था एक बस्तू का मूले कितना था कि बारा सो असी रुपय था ध्यान से समझना यदि उसके मूले में ब्रिध्धी हो गई कितना हो गई 12% की तो नया मूले कितना होगा पताईये माल लेते हैं कि एक पंखा है फैन ठीक है एक पंखा है जो 1280 रुपए का मिल रहा था अभी सब कुछ नया नया जमाना आ गया नया नया हो गया 12% महंगा हो गया अब पता वह कितना होगा बताईये फटापट जबाब दीजिए तो प्रिया आयूसी राजपूत उसा मौर्या देखिए आज लगभक सब भाग गया अधास जादा न मुझे पता यह कल भी नहीं पढ़ेंगे परसों भी नहीं पढ़ेंगे अभी यह सब पढ़ेंगे 20 तारीक के बाद 18 सारा को ओली मनाएंगे 19 बीस भी मनाही मानों कई से बढ़ेंगे कम ते कम उसके पहले सौ में से दस ही बढ़ेंगे बस चलो बढ़ते चलते हैं देखते हैं यह हो गया नया मुल्य कोई बताया फिजा खान 150 होगा है आप लोग ठीके हैं अच्छी बात है रात में खेलता नहीं कुछ लोग करें रात में खेलता इसी बात नहीं जो लोक साहर में रहते गाउं चले गए अब महीना यसक приход मशिर मिर भिएया सो थो थोड़ा भांची चाहित होती थोड़ा रतल nigga यह घन 보통 भलतんな और अब पड़ते हैं पिय। सोजातब तो इसका क्या करेंगे साथियों नया मूल के लिए पहले हम बारा सो असी का बारा परसेंट निकालेंगे तो बारा बटा सो इनको जब कंफर्म हो जाएगा कि कितना होगा उसके बाद उसमें जोड़ देंगे कि एक जीरो से जीरो कड़ गया दस से इसको आप भाग कर दीजिए फिलहाल के लिए यह हो जाएगा ट्वेल पॉइंट इंटू बारा कि यहीं होगा ना कि कर लीजिए अब बारा अट्थे चाननबे हांसिल कितना आया नो कि आट दूना सोला आट इकम आट चार बारा कि और बारा दूना रूपय शाठ पैसा मतलब आप समझे गए कि जो बारा सो असी का पहले पंखा था वह एक सो तीरपन रूपया साठ पैसा बढ़ जाएगा महिंगा हो जाएगा तो फाइनल में इसका मूल्य हो जाएगा बारा सो असी और एक सो तीरपन यह में जोड़ देंगे 153 30 पईसा दुका अंदर 60 पईसा भी ने छोड़ता है 8513 आसी लेक दू एक तीन एक चार और ये यानि 1430 रुपए का मिलेगा आप वो नया पंखा अगर हवा लेना ठंडी का गर्मी में तो 1430 रुपए खर्चा करने पड़ेंगे लगबग हम सही बात है कहेंगे राहदा एक दिन के पड़ी का होई छोड़ा लिख लीजिए आगे बढ़ें परसेंटेज के हम लोग कुश्चन कर रहे हैं न तो ये बताईए का का करवाएं बहुत सारा प्रसन है मुझे समझ नहीं रहा могут in the Meg्nooth से डोज पढ़ाते हैं रोज पढ़ाते हैं रोज पढ़ाते रोज जब अब है कि इसका आप लोगों ने बताया नहीं पहले यह बताऊ कि इसको बताईए 980 का जो percentage वाला था उसको बताईए फिर आगे बढ़ते हैं उसके बाद अब पहले chapter से चलेंगे देखेंगे क्या-क्या revision करने लाइक है उसमें से देखते हैं ठीक है माया जी गुड़ीबनिंग भीया मोहित कुमार निरंजन जी गुड़ीबनिग अभी अभी जागे हो ना आप लोग ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं तो बने का पुछा था अभी चोटा सा कुछ और पूछा था नो जो पूछा था उसको जाने दो लाश्ट वाला चैप्टर जो है उसका नाम क्या पता है कौण और पर अधारित है आयत तिर्भूज यही सब है इसमें रामा देवी नंबर चल रहा नीचे स्क्रीन पर उस पर दिन में संपर करिए दिन में संपर करिए बताइए पहला कि टीन सो साट कि दूसरा दूसरा तूइसरा एकसो एससी रउधा है नाइनटी वन इसमें बिरिहत कौण कौन है भही आ प्रियध कौण कौन सा है और इसको इंगलिज में क्या बोलते हैं कि जबाप दीजिए क्या बोलते हैं कि नोसो असी का ठारा परसेंट इसको कर देते हैं नोसो असी गुड़े अठारा सौ से भाग करेंगे एक जीरो से जीरो कट गया इसको आप क्या करोगे काट के थोड़ा छोटा कर लो दुए पंचे दस दुए नोव अठारा भाग तो करना ही पड़ेगा दसमलों में आएगा जो भी आएगा लेकिन ये करना मने थोड़ा मुश्किल कर लिया मुझे ऐसा लग रहा है कि मायंगा कर लिया काई से हैं कि कोई दिक्कत नहीं लेकिन दिक्कत लग रही मुझे एक मिनट रुको इसको ऐसे नहीं करना चाहिए यह थोड़ा फस सकता है कि देखो भाई 980 थीक है 18 बटा सौ किया यह भी ठीक है एक जीरो से जीरो कट गया भी ठीक है अब आपको एक काम करना है इनको भाग दे लेना है तो यह 9.8 आ जाएगा इंटू अठारा जाए आज़ो क्योंकि eight 44 हांसिल शा कम आड्चा जुदाrain एक सोचवारी इंटहरीही यह थोड़ा है अठारे नमाईय यह एक सो बादतर होता है 95ड़क प्रशाथ उनया खम नो दोशात इस बेंगा सबसक्राइव होता है सबसक्राइव थीका है है 25 Vincent चार दो च्छे वाई साथ कि एक अंग पर दसंबलो कि नोसो असी का अठारा पर्षेंट चीहतर रुपे चालिस पहिसा सही एक गलत जारा वह जांदनी यादो ठीक है बहुत अच्छे कि बिषकोंड को रिफलेक सेंगल बोलते हैं जा बोलते हैं रिफलेक सेंगल की पर्षेंट जो है वह चीहतर रुपे चालिस पहिसा होगा इसका बी नंबर अपसंस है कौन साजिए है बी नंबर सही है वन सी का आकुस्वाहा जी बेरे गुड बहुत अच्छे अच्छा ए वाला क्या है अगर इसमें बी वाला सही है तो जो ए वाला है उसको कौन सा कौन बोलते है बताईए एक दम रट डाली एक दम चाट डाली है की भूलना ना रहे पर इक्चा में एक जाम में भूणा न रहे भी को मश से हुअ हां ठीक है ऑप अच्छे एकने दी कहांक कौन सा एंगल है अरे कई विलू कमा रहे हो अरे अरे गलते बोलो सही है बोलो साखना ह मिक्वास और Šौण है बहुत अच्छे यह संपूर्ण कोण है जिसे कंप्लीट एंगल बोलते हैं कंप्लीट एंगल एककट ही होता है 360 का बस इसे ब्रिहत कोण बोलते हैं ब्रिहत कोण भी धे सारे होते हैं 180 को रिजु कोण बोलते हैं इस ट्रेट एंगल बोलते हैं यह भी एककट ही होता है कि नए नोखे के कटी यह बाकी दूसर नहीं नैंटीवन क्या है अधिक कोण है ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुड तो यह आप सभी जानते हो न वैसे आज पढ़ाने का मन नहीं था कि लोग जूड नहीं रहे संख्या बहुत कम है फिर भी कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत करवाई देते हैं आये ही हो आप लोग बड़े उमीद से तो अच्छा ही बताओ वहिया अगर दूठी लाइन है इसे डूड रही है एक ठीक जा रही एक ठीक जा रही है इनको किस तरह की रेखा बोलते हैं कौन सी रेखा बोलते हैं कौन सी प्रकार की रेखा बोलते हैं कौन सी रेखा बोलते हैं कौन सी रेखा बोलते हैं कौन से पहला अगर जब आप किसी ने दिया तो प्रियंक ठाकुरक आया है और नेहा बर्मा का दूफरे नंबर पर हैं फीजा खान तीफरे पर हैं कोई तो समांतर लिखा कोई सامंतत लिखा है समंतत कवान से साइतान का नया नाम है भीसार परल दीजीए इंगलिए ईंग्लीस में पारल यानी समंतर यह जैसे रेल की पट्री मेंतिलया बगल बगल चोड़ेंगे ने हम तेरह फात कभी साथ चोड़ती में है wijग ना तो संकडों लोग साथ छोड़ देते हैं पता सही है न कहीं देखे और हैल की पट्री अगर डिश्टर्ब हो गई जो दोनों साथ साथ चल रही है और इस तरह की देखने को कहा और मिलती है अरे वो देखें ने हम गरीब लोग के यहां बास वाली सिंड़ी लगी रहती है नीम के पेड़ पे चड़के दतु इन तोड़ लाते हैं क्योंकि जो लोग बड़े हम जैसे कमजोर रहते हैं वो लोग पेड़ पर ऐसे नहीं चड़ते हैं जब छोटे थे तब की बात बता रहे हैं अब तो कामी नहीं लगता है और क्या उससे लोग चातपे भी चड़ते हैं सिंड़ी से ना लेकिन अगर उसमें भी सिंड़ी के डंडे साथ चोड़ दिये ना तो टांग भी साथ चोड़ देती है एक तूड़ जाती एक बची रहती बता होता है ना उसमें भी तो भाईया ये साथ चोड़ना बड़ा घातक होता है अगर आप भी इसी तरह से किसी के साथ समांतर चल रहे हो अगर उसका साथ चोड़ते हो तो उसका भी यह हाल होता है कि अब में क्या क्या बोला समझ गए सब समझ एप सुछ इससे क्या बोलते हैं इतने सारे एक्जाम पर याद रखना यह खुदे नहीं बूलेगी इसको क्या बोलते मिंद्क को लंब्वत रेखा बोलतें आई पर्पैंडिकूलर लाइन कि दिखार हूं कि मैं परपेंडी कुलर लाइन बोलते हैं और इसको क्या बोलते हैं ये कोई चित्र बन गया हो तो ये मत कहना कि अच्छा बनायो गंदा बनायो इसका नाम बता आप लोग भाई लंबवत बहुत अच्छे पास बेरी गुड़ बाई पारस रतना सोनकर प्रियंका बेरी गुड़ इसको कर्ब बोलते हैं इंगलिस में अच्छा ये इंगलिस हैं तो बोलते हैं कर्ब ना हिंदी में वक्र बोलते हैं ये हिंदी इंगलिस का बड़ा लोचा है हम लोग बोलते कहते हैं उन्फ नहीं आती है रिसे आपने सुना होगा कहते हैं यह हमारा अ क्मेर्टियर प्लैट camar неп पर यहन का मालून एंधसरेए यह कोई इंग्लिव में बोलता है ऐसे बहुत सबस्टारीं गाथ साहुआ बम लोग की शաुआ에서 की वाला होता है चोटके से पेन है यह पड आपमनेों करने में पाणी पीना आइए वह वाटर पीते हैं तो यह useful निखेरें बम इंगिलिश में कर्षिअम क्यों अदर्व सारे पाणीय कर्षों है कामर्सियल और परफनल परफनल हमारे समस्य से नहीं घरेलू बोलते हैं इंदी मेरा यह वक्र रेखा है लेकिन इसमें दोनों में अंतर भी है एक मिनट रुको भाई एक मिनट एक मिनट अभी कुछ और चीज दिखा रहे हैं उसको छोड़ो तुम लोग बड़े खराफ टाइप कियो बकईती ज्यादा कर लेते हो यह नहीं कहते हैं चुप भराओ चलो यह देखो इनको देखो देखो यह यह आप आके जुड़े हैं इनको भी देखो इन दोनों में क्या अंतर है इन दोनों में क्या डिफ्रेंस है अब यह मत कहना है कि यह थोड़ा मोटा हो गया है खापी के यह थोड़ा तेड़ा मेड़ा हो गया है मतलब काम दोनों का एक है चीज यह कह है बस इन में अंतर थोड़ा सा है वो बताओ मैत की भासा में क्या अंतर है अपनी वादसा में मत बताना है देखिए कर्व जो होता है वो तरह का होता है वख्र दो परकार का होता है एक अपन होता है जैसे देखिए कुछ लोग का मुह होता है जो खुछ लोगों का बंध होता है जैसे जिसके दाथ बराबर नहीं रहें उसका मूअ बंध नहीं होता है न जैसे मेरा और यह लोग दाथ का बंद भप को किया कि यह वह 24 भंधों है अचो को नभनें बोलेंगे या बंद वकर बोलेंगे कि इसको ओपन करब बोलेंगए यह के यह वाला लॹंद यह इता हैं थूज LOOK भूड तो कि लोज ओपेन ठीक है मान बेंदर जी बहुत अच्छे बहुत अच्छे बेरी गुट अच्छा ठीक है इधर आओ सम लोग इधर आओ इधर आओ इधर आओ यह बड़ा खतरनाग चीज है यह अईसा जगा है ना जहां से सब जा रहे हैं यह सारवजैनिक पलेस इसको का बोले इसको मैंने ओ लिख दिया तो इसे क्या बोलेंगे महित की मासा में जब आप दीजिए मुहम्मद खालीद कुछ समझ में आ रहा है केवल मुहां पर लाए जा रहे हो चलो जल्दी से बताओ आप लोग कितना आएगा मतलब क्या नाम बोलेंगे इसको यह बताओ और इंगलिस क्या होगा इसका तेडिया कुडियाक नहीं है यह मैं रेखा थोड़ी पूछ रहा हूं मैं वह जगहा पूछा हूं जहां पर यह सब आके एक दूसरे को छेद पूछा रहें वह जगह पूछा हूं इसका कोई जबाब दिया केंटर केंद्र नहीं कुछ और अब ब्रित नहीं है कि मैं केंद्र बन रहा है अनुपम मतलब मैं जो पूछना चाहता हूं तुम लोग की अकल वहां तक जाई नहीं रही मैं क्या करूं फिर ठीक है जो लोग बिंदु बोल रहे हैं वो सही है लेकिन किस परकार की बिंदु है वो केंद्र बंदर नहीं ये बिंदु है पॉइंट है ठीक है लेकिन किस परकार का पॉइंट है ऐसी इस्तिती में इसे कौन सा पॉइंट बोलेंगे ए वाई तेल पानी मत लिखो ठीक ना तेल नो नहीं है सलखंड आई दम बैल के वहले का बताई इंटरसेक्टिंग पॉइंट बोलते हैं पतिछेदन बिंदू जहां पर एक से अधिक रेखाएं आ करके एक दूसरे को आलती काटि निकल जाएं वो पतिछेदन बिंदू होता है एक से अधिक रेखाएं हूं ठीक है क्या बोलेंगे पतिछेदन बिंदू बोलेंगे पतिछेदन बिंदू समझ में आया आगे चलिए कि एक चीज और बताओं कि रुख जाओ थोड़ा सा कि समझना कि यह समझना अगर दो रेखा ऐसे गई है तो इन रेखाओं को क्या बोलेंगे इन रेखाओं को क्या बोलेंगे और यह रेखाएं किस परकार की रेखाएं का लाएंगी अभी बता दो अभी तक तो बिंदू की बात होगी क्या कालाती है पता है, जब एक ही तल में इस्थित वैस सभी रेखायं, जो एक ही बिन्दु पर प्रतिछेदितहूं, जो एक ही बिन्दु पर पर Twenty हो आजसी संगामी रेखायं यह कंकरिंग रेखाय कालाती हैं, कंकरिंग Iron समझ जम शोवी और ये प्रतिशेदी रेखाय काल लाते हैं प्रतिशेदी रेखाय में सिर्फ तो ही रेखाय होती है अगर चयरपांठी कठा हो गई तो संगामी रेखाय बन जाती है थिक हैен इसा ही मुझे अब तक ज्याट हुआ है और जो तिरीयक रेखा वाले हैं ना कि महाएं नहीं चलती है आउसके लिए कोई बेश होता है कोई आधार होता उस पर चलती है तिरीयक रेखा ठीक है हर जगा मैत क्यूं आ जाती है मैत न यह जिंदगी नहीं छोड़ती है जब इंसान पैदा होता है न मतलब आपके जमाने में हम लोग तो जिस जमाने के हैं उस जमाने में न तो मोबाइले रहता था न मम्मी को इंटरनेट चलाना आता था कि फेस्बुक पर डालने नि कि आजकल लोग तब ऐसे डेट आप बर्तमान समझने लगते हैं जब से वह जान जाते हैं कि आएगा तो मैत जब से इंसान पैदा होता है तब से पीछा नहीं छोड़ती है और मर भी जाता है खुदाना खास्ता कभी सब भी मिर्त्व परमाणपत लगाना पड़ता हर जग कि यह मैत से पीछा नहीं शूटने वाला जो लोग सोच रहें कि मैत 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 नहीं पड़ेंगे काम चल जाएगा अरे आलू नोन धनिया खरिदने जाओगे सविके जए और अ कि नोत दिये कि ऑदर तुमको ऊसे रुपय के लुटा दिया तब बता तब का करो गra toxic 82 का सब्सॉब्सूंट लिए ओ सब्स॥ाुब्स के नौत लट Rac兒 जोड़ें पाये इसलिए पढ़ लो ये रेखा जो इसका नाम है A B इस रेखा को क्या बोलते हैं बताए क्या बोलते हैं इस रेखा को अभी जो लोग तिरियक रेखाएं बोल रहे थे इसको तिरियक रेखा बोलते हैं कि थिक है क्या बोलता है कि उसको त्रियक बोलते हैं जिसे इंगलीस बड़ी खतरनागे 30 की दूबारा वेचती हुई है बिल्कुल टेंथान मत लेना यार आप दुबारा बेज्जती नहीं होगी आप कहीं अपना वाली आपनी वाली के पास कहीं गए हो गूमने टालने उसके सामने तुमने को चीज खरीदा मानलो 272 रुपया का 500 की नोट दिया अब दुकांदार तुमको 210 रुपया उट लेकिन इसके लिए आपका कल्कुलेशन तो तेज रहना चाहिए ना नहीं तो पता चला कि रुपया भी गया और साथ वाली भी गई तब तो और गड़बड होगा कर दूआ है हो गया ना यह इसलिए बोल रहे हैं कि पढ़ लीजिए मैथ पढ़ लीजिए मैथ पढ़ लीजिए और हाँ एक चीज़ और बताते हैं इसी में यह तो आप लोग जान गए होली के मौके पर जिनको यह सब बेज़ती नहीं महसूस करनी है उन्हें क्या करना है 23 मार्च से एक नया बैच शुरू हो रहा है जिसकी जॉइनिंग आपकी 14 तारिक से शुरू हो गई है आप पी बीर स्टड़ी अप डाउनलोड करके आधी जाके जॉइन कर लें इसमें प लेकिन इसमें जिंदगी सुदर जाएगी तो पैसा हमेशा अपना ज्यान बढ़ाने में लगाना चाहिए अगर आप चाहते हैं तो इसे ले सकते हैं नीचे नंबर चल रहें उन पर संपर्क करके या फिर पीवीर स्टड़ी डाउनलोड करके आपने से ही जाके ले सकते हैं खुदी मत संपर्क कर ये नंबर पर आगे चलिए अगला सवाल का जबाब दीजिए अगला सवाल का जबाब दीजिए ये बताए ये ये देख रहो का है देख रहो ना बिल्कुल सही बोल रहा है उपड़ोगे नहीं तो धन और धारम दोनस जाओगे ये पॉइंट पर क्या बोलते हैं इसे अभी कुछ लोग इसको अंडा समझ रहे होंगे कुछ लोग आलू समझ रहे होंगे ये मैथ की भासा में ब्रित्य कहा जाता है कि इस पॉlike को क्या बॉलते हैं बतादू पहले तो लगबक सबको मालूम है अच्छा यह जो किनारे AI ये इसको का सब करें। ऑच्छा जो यह लाइन मैंने खीचा यह क्या है अगर इसका नाम वी रख दिआजives भूरे को क्या बोलेंगे है कि I'm the alien वह अच्छा वह तुम आप यह क्या है इसे क्या बोलेंगे देखो भाई लाइट में दिन रात देखते देखते न मेरी आँख में दो तीन लाल लाल रेखा है बनी हुली है पिछले बार गये थे तो ममी बोल रही थी हमने का कुछ नहीं दिखाई पड़ता अभी टेंतन मत लीजिए पहरे थी नहीं बड़ाला हुब भी पाज़ी रहते च बंदना जैए अब लोग भी अगर पुझ करते जादा थो ठोड़ा चस्मा टाइक है कि लगाये रहें है कि इन Harada देट लुक्तर इस इनको' पुल लेएं और इनको दोन्याटी शीविग 25 बोलेंगे इनको दर्व एप एटिके बोलेंगे मतलब साला दिए आप एक बृत्त में अनंत रिज्जा खिंच सकते हो इसकी कोई लिमिट नहीं है है ठीक है हम आपको डीलेट का फार्स समेश्टर पढ़ा रहे हैं तो इसमें हमें सब कुछ पढ़ाना ही पड़ेगा सब कुछ पढ़ाना पड़ेगा वो भी उतने लिमिट में ज्यादा हाई फाई नहीं हम आईए सुनिए एक चीज़ और यह कि यह रेखा है पी क्यू अगर इसको मैंने बीच से काट दिया इतना निकाल लिया हम मानलो ए और बी लख दिया तो यह ए बी जो रेखा है वो क्या क क्या कहलाएगी पहले यह रेखा थी पूरी-पूरी इसको बीच से काट दिया तो क्या कहलाएगी बोलिया आप सब को मालूम होगा नहीं मालूम होगा तो मैं बता देता हूं उसे क्या बोलते हैं सेमी सेगमेंट ऐसे कुछ बोलते हैं का हिंदी में जालो रेखा खंड बोल है है एक है काऊ सेग्मेंट है कि यह क्या बोलते हैं सीसके यह इसका माहन क्या जानते हो इस में इसमेड वन क्या होता है कि लाइट कम हो गई का अगर यह वी के ऊपर ऐसे लाइन खीच दिया तब इसका मान क्या हो जाएगा कि आप जानते हो असनेहा सिंग हाजी बताइए अगर इस पर एक पड़ी लाइन खीच दिया तो इसका मान कितना हो जाएगा मैं आपको बताता हूं देखिए मैं बताने वाला क्या था वो बताता हूं अगर इस पर एक पड़ी लाइन खीच दिया जाए ना साथियों इसका मान 1000 गुना बढ़ जाता है एक हजार गुना बढ़ जाता है यह चीज याद रखना यानि पांच को आप एक हजार से गुड़ा करिए मतलब पांच हजार अगर किसी भी रोमन नंबर के ऊपर मतलब इस सिंबल के ऊपर ऐसे पड़ी लाइन खीच दिया उसका मान 1000 गुना बढ़ जाता है बात पक की आगे बढ़ें ठीक है यह चीज याद रखना दूसरा बात क्या हम यह रिवीजन हो रहा डियलेड वालों का कलास कोर्स खतम हो गया कलास नंबर 32 तक सब खतम हो गया जा करके आप उसे देख लीजिए तब खतम है यह रिवीजन चल रहा है अगर हम ऐसे लिखते हैं याक्स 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 तो क्या इसका कुछ मान होगा यह रोमनंग है और अगर तिरपल एक्स लिखते हैं तो इसका मान क्या होगा डबल एक्स लिखते हैं तो इसका मान क्या होगा भी विटाई एंगल एकस होता है साथियों तो इसका मान टेन होता है डबल एक सोता है इसका मान 20 होता है इसका मान 30 होता है आप कुछ लोग कहेंगे हां गरु साही बताया चार बार एक से तो मान 40 हो गया नहीं रुको इसमें कुछ लिमिट है इसमें कुछ लिमिट है एक मिनिट थोड़ा सा रुकना कि अलो थोड़ा रुकना कि यह थीक है आगे बढ़ें इस नदा कि यह तो मैं क्या बता रहा था पर यह साथियों मैं यह बता रहा था कि जो फोर बार एकस एकस है न यह संबव नहीं है यह पॉसिबल नहींire यह पॉसिबल इस इन नहीं है क्योंकि रोमन अंक का नियम होता है कि कोई भी मतलब जो यह लेटर है इन्हें दो से अधिक तीन से अधिक बार रिपीट नहीं किया जा सकता है मतलब आप चार बार नहीं लिख सकते हैं ठीक है फोल टाइम आप इसे नहीं लिख सकते है ठीक है यह नहीं हो सकता कुछ नहीं हो सकता गलत है ऐसा रोमन गिंती में कोई मान नहीं होता है ठीक है यह मैं आपको रोमन अंक का कुछ मूल भूत बाते बता रहा हूं अगे बढ़े यह बताए पचास पचास को रोमा नंक में कैसे लिखते हैं लेटर क्या इसका कौन सा सिंबल है बोलिए क्या है कोशिस करिए बहुत डिश्टर्ब हो जाता यह लोग कमेंट के पीछे पड़े तो रहते हैं लेकिन मैं कमेंट देखता हूं दो बहुत गडबड हो जाता है कि टाइम इसमें लग जाता है कि अधिक है आई उसी बहुत अच्छे यल कैपिटल यल यल मीन्स लायन कि लेकिन उससे एक नीचे अगर आ जाए 49 तो 49 का क्या होगा इसको मैं क्या होगा बताइए चलिए इनके कुछ रूल पर चलते हैं इसको मैं क्या बता हूं आज है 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 कि अधान आधान आप लोग रूख जाएए बाई कुछ जरूरी है एक मिनटार जाएए निबेदन है तब तक आप लोग यह कि बताइए इनके रोमानंक बताइए 65 जवाब दीजिए फटाफट कहीं जाना नहीं कहीं जाना नहीं बताइए बताइए पोटीनाइन बहुत अच्छे बाइजी आगे अगे तीन अगे गूट थीक है और को यह निमन कि बलग कर दो किसको बलग कर दें भाई कि बहुत अच्छे सिवानिंग कि बेरी गुड अंसारी जी बहुत अच्छे और आमिर अली ठीक है तो पहला नियम मैंने बताया कि कोई भी लेटर को तीन से अधिक बार रिपीट नहीं किया जा सकता है जितनी बार संख्यां को दोराते हैं मान उतना ही बार जूड जाता है ठीक है कि सब ढ獎 से gratis हुआ यहाम झांते हो क्या होता है बोलो पीम कमान जानते हो क्या होता है बोलो बिप्लूंअ कि अगयाocraticा से सांटियों में आपको बताऊंcé कि मान जो है बहुत अब्रीकुर पता रहे हैं 1000 होता है यह लेटर जितनी बार रिपीट होता है उसके मान उतना मतलब उतना उसमें जूड जाता है जैसे दो बार रिपीट हो गया ना तो यह 1000 था तो 1000 में एक और जूड जाएगा क्योंकि दो बार हो गया डबल यानि इसका मान फिर 2000 हो जाएगा अन्नू सुकला बहुत अच्छे बेरी गूट ओके ठीक है क्लियर अच्छा आगे बढ़े बहुत अच्छे बहुत अच्छे बेरी गूट अच्छा ठीक है रिपीजन आप लोग कर रहे हैं ना रिपीजन कर रहे हैं तो कुछ और बताईए 3.592 इसमें आप नाइन का प्लेस बैलू बताईए नौ का स्थानिय मान बताईए जल्दी करिए अब आपका एक नया बैच सुरू होगा अब रिपीजन में मजा नहीं आ रहे हैं मन नहीं लग रहा है क्योंकि यह बहुत छोटी छोटी चीजें कितनी बढ़ाय जाए वही सब और और होली का महाल चल रहा है इसमें वह इसे भीज्ड्के नहीं जुढ़ेंगे कुछ ही बना रहा है कनोपूरी चान रहा है कुछ आ और बना रहा है तो पढ़ाए बड़ाए hon काम जा रही गळाना लगा के रख ना रंग लें रंगल लें लेंके पढ़ेंगे पढ़ेंगा कौन जो नब्बे बता रहा है उसका गलत है जो नब्बे बता रहा है उसका गलत है आओ चलो भाईया हो इनका नब्बे तब होता जब ये 3592 होता यहां पर दसमलो है बीच में पॉइंट लगा है इसका होगा 0.9 कैसे होगा क्यूं होगा मैं खुब पढ़ाया हूं अगर आपने कभी पढ़ा रहा होगा तो नहीं पढ़ा था तो बात जानू आप बगवान जाने अमने जानते हैं ठीक है और रेफनल इरेफनल में पढ़ाया था यह बताईए अंडर रूट 125 और अंडर रूट 121 क्या इन दोनों में कोई पर्मिय संख्या है अगर है तो कौन क्या इन दोनों में कोई रेफिनल नंबर है अगर है तो कौन पुझिया बना के आ रही मैं जान रहा हूं क्योंकि ये इंडिया वाले हैं ये होली के दिवाली के दिन जो भी बनाना रहते हैं एक दिन पहले बना लेते हैं जो काम करना है उसे परशों करेंगे थीक है दो दिन बात करेंगे लेकिन खाणे कि इसमें रेशनल मैंने पूछा कौन है कि पर्मिय संख्या कौन है एक सब्सक्राइब यह पर्मिय नहीं है यह 125 का कहां से होगा 125 इसका तो कोई पूड़ वर्ग संख्या निकलेगी क्या कोई निकलेगी क्या कि मुझे तो नहीं लगता है इसका 11 होता नहां 11 घिरहम में 102 कि जिसका और गमूल पूरी तरह और जाता वह क्या होती है पर्मिए संख्या होती नहीं आपर में संख्या ऊती अ की थिक है कि कि पोकिए आगे बढ़ें अ इस खाइब यह नहीं है हम यह बच्पन किलोक हो जाए अच्छी बात है अब चलिए आगे देखिए ऐसे 175 और नौ सौ इन दोनों में कौन इरेफनल नंबर है इन दोनों में कौन इरेफनल नंबर है आप अर्मिय संख्या कौन है अब देखियो जिनको वर्गमूल घनमूल आई नहीं रहा है प्रॉब्लम उनके लिए है उनके लिए मुसीबत है बहुत इंपॉर्टन लड़का है आलो- इमानसू अब आप इनतजार करें ठीक है एक गंटा आ कि नहीं त एक हुझज और सूबह तक क्योंकी इस टाइम तो अब पढ़ों ऎरफे नहीं रात में हाँ कि अब रात हो गई रात में कोई फोन नहीं उठाता है लेकिन आपको पता है कि इस समय आप फर चल रहा है तो लड़के परिसान है उनको मुझे जहलना पड़ता है जरूरी है इसमें जो करेक्ट आंसर है 175 है जो 900 बता रहे हैं उनके खोपड़ी में अभी कुछ दूसरा चल रहा है वह संख्या जिसका पूरी तरह से वर्गमूल निकल जा रहा है या घनमूल निकल जा रहा है वह पर्मिय संख्या हो जाती है वह अपर्मिय नहीं रह जाती है तो आगे सेज और देखिए सेबन अपान जीरो इसका बी मानलो मैंने कहती है और एक यह है जीरो अपान सेबन इन दोनों में कौन रेशनल नंबर होगा अगर यह होगा तो बोलो ए और अगर यह वाला पर्मिय संख्या है तो लेखिए बी लेकिन कोई बी भी नहीं लिखेगा एक बा यह जब आप दीजिए फटाफट यह सब रिवीजन हो रहा है अगर छोटे-छोटे आप लोग इनको समझ जाएंगे ना रट जाएंगे ना बिल्कुल कहीं टेंथन नहीं लेना फिर तो आप तीर मार देंगे आस्मान में विल्कुल है है रान नहीं होना है कि नौसो बारा का पचीस परसेंट कितना है कि आवत ही कि अंसारी जी बहुत अच्छे बेरी गुड आरती चोधरी कृष्णा सिंग प्रियंका और फिजा खान मतलब क्यूट वाली फिजा खान चलो ठीक है बहुत अच्छे यानि कोई ए बता रहा है कोई भी बता रहा है ज कुछ मिस्टेक चल रहा है यह वाला सही है बहिया हो पर्मिय संख्या में पढ़े थे बाबुराजा आप लोग कि यह पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हो वो पर्मिय संख्या है लेकिन वहां एक कंडीसन थी कि जहां क्यू डजनाट इक्वल जीरो क्यू जीरो के ब हो सकती है इस नियम के अकार्टिंग तो यह वाला सही है जो पहले बी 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 बता रहे थे ना मैंने बोला था ना बी बी मत बोलना गड़बड कर दीना तो यह सही है वह गलत इसमें मैंने पूछा कि इसका 25% कितना होगा यह देखो अंसारी जी का 75% आ रहा है मतलब इन अजलों London कितना है तो यह और सबालों से करें का अन्सारी कि इसे काहिंट करिए आग क्या ऐसे preaching of application कायऄ बटो पूछी कॉछा तो करता आयों मैं जनम से पूछा था करना हो तो इसका निया कि खीए दूरा पंड़ाम स्काशकन था मैं 912 कुछ लोग ट्राई करें कुछ लोग तो कोशीज भी नहीं करें 25% करना है इसको 25 से गुड़ा कर दीजिए और भाग कर दीजिए 100 से आज दीजिए 25 से कम 25 पचीश चोका सो जिनको पहाड़ा वाड़ा नहीं आता है उनके लिए क्या करें तो यह 912 और यह 4 चार से कट जाएगा क्या यह 4 दूना 8 यह 4 दूना 8 नहीं कटेगा न यह 28 कैसे बता रहे हैं सब भाई चार से कड़ जाएगा क्या यह चार दूना आठ बचा एक एक यह होगे 11 चार दूना Local यह सही है यह निकाल सकते हैं कि तो यह event का सब्सक्राइब कर सकते हैं आप नहीं कर सकते है वैस सञीबेंगे बत धीज़ वखबाप का support कि यह अधिया का कि मैं कि अन्छाइन गयार का स्थालु में आपको मालूम है कि तना टेस्ट है अगर आपके पिता जी आप लोगों की नहीं बनती है कहते हैं तुम कुछ नहीं देंगे कौड़ी नहीं तुम तुम मेरा बैटा उन्हें नहीं है तुम जाके डेने टेस्ट करा दो पिता जी खुदे गड़ पड़ जाएंगे क्या तो यह साइंस में आजकल चलता है ऐसा नहीं कह सकते कुछ लोग तो ऐसे भी मुफत में पिता बन जाते हैं कहते है सब लोग नहीं घुक है आएङ झारश उन्हें में बाद में सम सब करें यह तहें ऐसको भी देख लेते हैं इंधर साइड में कि अब यहां पर कुश्चन दूसरा बन रहा है कि 912 का कि इसको यहां से कर लेंगे कि नहीं कि कर लेंगे ना आये यह अभी आंसर आजाएगा 25 परसंट मैंने आपको इसमें बताया था परफ्रेंटेज बराबर पूड़ा आंक यानि उस संख्या को गुड़ा करोंगे सौ से और भाग किससे करोंगे जो पूरी पूरी नंबर है 912 यह जो आएगा वो परसंटेज में आ जाएगा हल कर लेंगे न कर लेंगे न अब देखिए अभी अभी यह डिवाइड हो गया था तो भाइक काट दू चार से 25 आगया चार से यह बी कटा था न चार दुना आठ चार दुना आठ चार दुना चार अठ चार अठ बत्तिस दूसवाटाइस से 228 कट गया फाइनल में 25 बचा है प्त्र परसेंट और आपको समझ में आया कि नहीं हुआ ना बात मतलब कर फीटा जीशें पुद्र की प्राप्ती ह reconcile और पुद्र जीशें प्रकी प्राप्ती हो गई यव्या कुश्चन से एक आंसर आया था और इस आंसर से ले करके फिर कुश्चन आ गया यह मैत है मैत और साइंस में ऐसा होता है यानि 912 का 25 परसेंट निकाला तो 228 आया फिर अगला कुश्चन था कि 912 का कितना परसेंट 228 है तो 25 परसेंट है समझ गए ना लिख लिजिए फटा फट यह चीज़ें आपको आनी चाहिए इसमें तो यह हो रहा रिवीजन वैसे तो मन नहीं लग रहा है चुट्टी उट्टी चल रही सब भाग गये हैं लेकिन मैं ही अपने आपको सता रहा हूं यहां पर अकेले बाकि सब लोग गये सब लोग की चुट्टी है तिन-चार देन तक मैं सोचराओं चुट्टी कठे लिए जाएगा वैसे अभी तो पचासों लोग देख रहे हैं सैंकडों लोग अभी बेसिक वाले में आये थे तो इन लोग क्या होगा हम जाएंगे तो हम जाएंगे तो इन लोग का भबिश से चो कि चार और अचरपद को जोड़ना घटाना कर लेंगे आप लोग परसेंटेज में तो बहुत सारे कोश्चन बनते हैं कि परसेंटेज में बहुत सारे कोश्चन कर लेंगे ना आप लोग एक मिनिट रुकिए मैं कुछ और चीज़ें आपसे पूछता हूं इसमें से हाँ एक और बताईए एक और बताईए वो क्या है तीन बटा पांच और आठ बटा तीन और साथ बटा दो इनका HCF कोई बता पाएगा HCF बताईए क्या होगा इनका HCF बोलिए तो चीज़े और बताईए क्या होगा आगे बढ़ते हैं फटा फट देखिए हम इस क्लास को स्टाइफ लिए कर दिए क्योंकि लोगों की उमीद होती है कि हाँ इस टाइम पे चलेगा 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 जैसे होता नहीं सीडियल आता आने वाला ग्यारा बजे तो लोग तैयार रहेंगे पहले से मुझा दूल के बैठे रहेंगे हैं वही हिसाब से हमारे कंडिडेट होते हैं जो पढ़ने वाले वह भी इसी उमीद में रहते हैं कि दस बज़े आएंगे दस बज़े आएंगे हम नहीं आएंगे तो बड़ा म कि अच्छी आदब में क्या करेंगे साथीओं ऊपर वाली नंबर का स्याध कि निकाल लेंगे व बड़ी से बड़ी संख्य कि तीनों कर जातो भर नाएगा नीचे वाली नंबर का स्यूह निकाल एग कि 5 था Security कि बढ़न अपां टरटी अक के बमार्टि नहीं आएगा भाईया ऊपर वाले नंबर का क्या होगा चीज़ होगा अंस का चीज़ होगा तो वन आएगा हर का LCM होगा वन अपन थर्टी आएगा सिर्थ थर्टी नहीं आएगा तो यह बता यह इसमें तो आप लोग काफी चीज़े समझ गए हैं इमांदारी से बताना अब बहुत अच्छा पॉइंट में पा गया हूं अच्छा वाला यह बताओ कि 18 के कितने अपवर्ता को सकते हैं संख्या 18 के कितने अपवर्ता को सकते हैं विभाजा का अपवर्ता क्या फाइक्टर कितने हो सकते हैं और वो कौन-कौन से हैं बोलिए संख्या 18 के आप और तक की संख्या बताइए कितनी हो सकती है कौन कौन हो सकती है जब आप दीजिए फटा-फट खटा-खट बताइए चलिए देख लेता हूं माहिरा मैं आ रही हूं गुजिया खाने गड़बड जान लो फिर अभी पहले पढ़ लग जाना कोशिश करिये गुजिया बाद में खाना चलो कोशिश कर लो भाई कोई मेरे लिए भी बचा के रखना एकाद दो ठी हम भी आएंगया देखो जिसका कर नजदीख है उसके आए जरूर भी न बताएं इनका भी बताएं और इनका भी बताईए और इनका काहें न बताऊगे इसमें अगर सबसे पहले कोई जबाब दिया है तो उनका नाम है फिजा खान मतलब क्यूट फिजा खान सौरी दो च्छा नौ अठारा इभाईया कंवने दुनिया में जी रही कि दुए च्छा नौ अठारा काहें तीन नहीं होगा का गलत है इनका गलत है गौतम पटेल वन टू थ्री शिक्स नाइन एट्टीन वह से आपका सही है गौतम जी लगभभ प्रीति कभी गलत है क्योंकि प्रितिया जो है ना यह भी नकल करिए उपर वाले का आई उसी अब जब फीजा खान गलत बता दी तो आई उसी गलत काहें न बताएं ऐसा हो यह नहीं सकता है कि इनका भी गलत है देखिए इसमें क्या है प्रोब्लम यह है कि थोड़ा सा इन्होंने एक डिजिट छोड़ दिया था बस बाकी ठीक है आप लोग अभी एक के में पटक रहे हों को पड़िया चलो दो चार थी बता दो आगए इसका वन होगा थ्री होगा और फाइप सिक्स नाइन एटीन संभव फैक्टर का मतलब यह नंबर कितने नंबर से माइक्सिमम कट सकती है देखिए यह सब यह होता दोस्ती में एक लोग गलत अंसर बता दिया सब गलत बता दिया ऐसे थोता ना पेपर में जो लोग नकल वक नकल भीक ना मैं तुम्हारे पास हा नहीं भी नहीं कर तो अ? इसके कितने हो सकते हैं पॉसिबल को लोग बहुतबार में बहुता था को अभी इसको दूसरीust का चड़िए । ईसको पढ़ना नहीं इसको दोस्ती चाहिए समझ रहो ना on सब्सक्राइब इनका वहीं से अच्छा था इसके फैक्टर वन कि फाइब और कि और क्या क्या हो सकता जिससे यह कड़ सके हमें तो नहीं लगता इसका और कोई साथ ही है यह खतरनाक है इसके दुए तिन थी दोस्त हैं 1525 और इसके कितने कितने हो सकते हैं वन टू जार सभी कर जाएगा नहीं यह फोर से और फाइब सिक्स सेवन एट नाइन टैन यहनी 14 और 28 यह सभी क्या है इनके पॉसिबल फैक्टर है रुची सिरिवास्तो जी बिल्कुल मैत की नईया पारी नहीं होगी मैत में नईया नदिया के उस पार सूखा में विचलेगी बस आप पी वियार एस्टडी में रेगुलर जुडे रहिए सीरियल भाई सीरियल सारे कोर्स देखिए वीडियो नईया पानी में नहीं सणक पर भी चलेगी फिर लेकिन पढ़ेंगे ताब नहीं तो नईया डूलबे ना करेगी आगे बढ़ें अगला देखिए यह को छूट जाएगा तो बता देना कोई नंबर ऐसा जिससे यह कट रहा हो और मैंने ना लिखा हो मुझे नहीं लगता है इससे जादा है कोई परिया कुमारी जी बहुत अच्छे आयूसी 39 इन्होंने कहा है 13927 आपकी बार मैं इनकी नकल करके लिख दिया हूं मुझे लग रहा इन्होंने सही बताया है ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुड सही है इसमें से आयूसी ने सही बताया बाकी इन लोगोंने सब गलत गलत बता रहे थे इनको एक इनाम मिल गया आयूसी जी को चलिए देखिए अब इनका जो कमेंट है न वो सब लोग से समझते हो कि ने जो मैंने लिखा है सबको मालूम है पक्का मालूम है हंडेट पर्सेंट चलन ठीक है पित एक और बताओ कि इदर थोड़ा आगे 64 का बताईए कितने इसके फैक्टर हो सकते हैं इंसेक्ट्रेश्टिंग लगी मैत मेरी वाजासे रूची जी देखिए मैं पहले बी बताया था कि मैतमेटिक्स में सब्सक्राइब अन्हुश की मोहबत करवा देते हैं पतलब द्सरी भातन से आमें बोलें तो प्यार करवा देते हैं लब गर्स्टेयों नहीं क्योंकि और कोई तो है नहीं प्यार करने लाइक तो मैथ में अगर आप रेगुलर हमारे साथ आते हैं तो कुछ दिन बात देखेंगे दोते जागते उड़ते बैड़ते इन्हीं का ख्याल आएगा और जिसका इतना ख्याल आता है उसका मतलब उससे हो गया कुछ-कुछ समझ रहा हो ना रेगुलर क्लास में आया करो चली आगे बढ़ें यह क्या करना है हमने का इनके फैक्टर क्या-क्या हो सकते हैं देखिए आप लोगों में से कोई नहीं बताया सबसे पहले यह माहीरा जी बताई है दात और मूँ सब खोल के सब गलत है इनका आई से करीं मख्य कुछ जा चाहे और को यह निवन असनेया सिंग अंसारी देखिए जो लोग बता रहें ठीक है लेकिन मैं पूछ रहा हूं सभी फैक्टर बताओ ना जितने पॉसिवल फैक्टर है आपको सब बताना है दूर्टी एक्ठी नहीं बताना जैसे का जाए कि तुम्हारे कितने भ होते हैं अजकल भाई हम लोगों को विश्वास नहीं होगा हमारी एरिया में एक लोग है माश्टर जी उनके बारा बेटवाइव पांच बिटियां बारा पांच सतरा समझे रहो ना कुछ दिन बाद वेक गाउव बसा लेंगे और फिर एकाद्व पुस्त बादना एक गरा गराम सभा गराम पंचाइद बना लेंगे अपने घर में तो यह होता था आज के 20 साल पहले लेकिन आजकल लोगों की अपनी जिंदगी चली नहीं रही है तो बारा पंदर लड़का कहां समालेंगे कि इनके पॉसिबल फैक्टर क्या क्या हो सकते हैं वन हो सकता है टू हो सकता है अधिरी तो होगा नहीं फॉर भी हो सकता है और क्या क्या हो सकता है कि अपिए हो सकता है यह यह कौन है कौन है कौन means 1 minute मिनट है इस इनका गलत है जो से बता रहे हुआ ह्या चैक आठ्वी हो सकता है और नो दास ग्यारा बाराय तेरे चुदा पंद्रा फद्राइट अठारा बी हो जाएगा उसके बाद तो मुझे लगता होगा कुछ में कि एक मिनिट बताऊंगा वी उनमें से जो लोग कह रहे हैं काबिल की बात ना जो मैंने अभी कहा था कि आठारा ना अरे वो मास्टर जी है गुरू जी उसमें से कोई इंजीनियर है कोई डाक्टर है कोई टीचर है एक से एक सब्वें भाई लाखों में नहीं करोणों में इन नहीं लगाता होगा इस नहीं करते लेकिन अंयों मुख्ष ढ्राइबर रहें ना उनके पिता जी उन्होंने कमान समाली तो इतना हो बाया को अब जादा बड़ी पैमली कोई बड़ी बात नहीं लेकिन इमान दार समय दार और समालने वाला इंसान होना चाहिए तो यह ठीक हो गया इसमें और भी कुछ बचेगा क्या इसमें आगे बात करते हैं देरे देरे हाई फाई करेंगे पहले छोटे छोटे कुश्चन एक और बी वाला सुखा तो है न यह फ्री प्लस यक्स इक्वाल माइनस का फॉर इसमें यक्स का बैलू क्या आएगा तो चीए और बताईए मुझे लिखना है जहां मैंने लिखा उसके उधर लिखना इधर नहीं लिखना है बस मुझे यह याद रखना है बस ठीक है बहुत अच्छे पर्दूम कस्यप जी बेरी गुड वर्सा यादो जी बहुत अच्छे बेरी गुड ठीक है बहुत किलर जी भी आज जूड चुके है अच्छी बात है सुन्दर बात है चलो देखिए साथियों इसमें एक वर्यबल है दो कांस्टेंट है हमें वर्यबल की वैलू फाइंड करनी है यादि यक्स कमान निकालना है हम क्या करेंगी पता है इनको ऐसे का ऐसे यक्स यक्स को रहने देंगे और बराबर का जगा बराबर लगाएंगे इधर साइड जो नंबर है उससे वैसे रहने देंगे इधर स्खराइब फीलच विधर माइंटिक का माईनस हो जाएगा कि मतलब चेंग जाएगा अब thunder की है अब यह यक्स बराबर इसमें से घर जाएगा वहना जाएगा है इतना सबको समझ में आ रहा है इसमें किसी को कोई तकलीफ तो नहीं न कोई दिक्कत नहीं न चले आगे बढ़ते हैं ठीक है अच्छा है चलो जुट है समझते हैं इसमें देखिए इसमें देखिए यह X जहां भी है क्योंकि हमें X का ही मान निकालना याद रखना ऐसा नहीं कि यह पहले था इसले यहां X लिखा था नहीं यह कहीं भी है हमें X का ही मान निकालना है ना इसमें तरल करने का मतलब क्या जो अग्यात रासी है उसी कमान निकालना है भाई यह फोर तो पहले से पता तीन तो पहले से पता इसका क्या निकालेंगे जिसका नाम ही बदनाम है उसकी इज़त कहां बचिए आओ देखो यह क्या करेंगे यक्स को लिखेंगे यह फोर को ऐसे लिखे हैंके मैंन ψाश रिया कि अगर कोई दोराशी माइनस में जुड़ती है तो क्या होता है पता है अगर कोई दोराशी माइनस माइनस जुड़ती है तो फ्लस नहीं होती है वह प्लस नहीं होती है वह माइनस में ही अंसर आता है लेकिन एक चीज़ और बता तो छोटा सा है अगर माइनस का तीन का गुड़ा माइनस का पांच में होगा तो क्या अंसर आएगा प्लस में या माइनस में बोलिए अंसर प्लस में आएगा या माइनस में आए बहुत अच्छे डॉली राजपुच जी बहुत अच्छे बाइब परदुम आरजू जी बहुत अच्छे बहुत कोसिस करते रहिए बिल्कुल लगे रहिए तो साथियों जब हम मल्टीपल करते हैं तो प्लस हो जाता है लेकिन जोड़ने घटाने में ऐसा नहीं होता है जो पुराने स्टुडेंट हैं पी वी आर स्टडी के उन्हें सब पता है क्योंकि वह धैर से काम लेते हैं और पढ़ते हैं प्यार से उन्हें सब मालूम है आइए आपको भी मालूम हो जाएगा एक और देखिए पंदरा अलग तरह का है पंदरा बराबर ए प्लस और माइनस का 12 अब बता इसको कितने लोग कर लेंगे और बताईए कर लेंगे ना एक बार सोचिए एक मिनट का काम है आदा मिनट का इसको भी बताईए चलिए देखते जाएए इलेबन बी इक्वल बी माइनस का तीन खीक है लकविंदर सिंग जी बहुत अच्छे बेरे गुड़ आपने कोशिस किया प्रियंका ठाकुर आ गई आप चलिए कम से कम आई तो यहां समझिए हमें क्या करना है जो नहीं मालूम है अग्यात रासी है उसका मान निकालना है तो हम क्या करेंगे भैया इसका दो तरीका है एक तो यह कि इनकी पूरी फैमली को इधर ले आओ इनको पूरा उधर लिए जाओ और फिर एक अमान निकाल लो और एक तरीका यह है कि इनकी फैमली को बिल्कुल न छेड़ो जहां है वही रहने दो अब ऐसे अपना काम चला लो तो भाई अब ऐसे चला लेते हैं चलिए इन पंदरा को ऐसे लिख देंगे और लेकिन कुछ लोग अभी कंफ्यूज हो जाए था डाइंगे मतलब फ्यूज हो जाएंगे कि ऐसे हो गया एक लाइन और बढ़ा देते हैं चलिए 13 एपलस है यह माइनस हो जाएगा तो माइनस होजाएगा ट्वेल से बनाएगा प्लस में आएगा माइनस में नहीं यानि 27 बना जाएगा इसका मान यहां से कहीं से भी लिख सकते हो एक मान 27 बना गया वहाँ जगह कम थी इसलिए मैंने इधर लिखा है दिमाग की बत्ती जल रही है बंद हो गई है बुझ गई है आप लोगों के डीलेट पर्थम समयश्र के चात्रों सुन लीजिए आपका कोर्थ खतम हो गया है यह मैं बेसिक मैत के उद्देश से पढ़ा रहा हूं अगर आप BTC यानि डीलेट कर रहे हैं तब आपके लिए भी है इसमें देखियर क्या करेंगे इसमें देखो बी बी दो जागा रहे हैं चोईंत चार्ण हो इदर आंगे तो जया और माईनस का भी कि नहीं कि समझे है बीच में बराबर की जगा बराबर ये माइनस की जगा पर माइनस का 3 जैसे है वैसे ही रहेगा ठीक है अब देखो समझो ये प्लस का ग्यारा भी ये माइनस का तो ये घड जाएगा अपस में सब्ट्रेक हो जाएगा तो ये हो जाएगा 10 भी बराबर माइनस का 3 तो P बराबर इधर इसके साथ 10 गुड़ा में है इधर जाएगा भाग में हो जाएगा माइनस 3 बटा 10 माइनस 3 अपांट 10 आएगा पूजा महर्या जी बहुत अच्छे ठीक है कोशिस करते रहिए राई करते रहिए कभी ने कभी तो आएगा ही ठीक है कोशिस करते रहिए कभी जितने भी छात्र जुड़े है इस कलास को लाइक जरूर करें आपकी भी कुछ जिम्मेदारियां है उसे निभाते जाएए ऐसे मजा नहीं हाती है समझिए अपनी जो आपकी जिम्मेदारी है चलिए तो यह हो गया मिटाऊं अगला कुश्चन के लिए दिल थाम के बैठना मतलब पकड़के भागने न पाए इधर ने लगा रहे कहीं और न लगे यह है समीकरण इकोई संजिन को कुछ नहीं आता समीकरण में वो यहाँ से सीख सकते है y-6 इक्वल जीरो अच्छा तो तुम भी आ गई अच्छा है प्रितिया आ गई वो बोल रही चलो ठीक वाई-6 इक्वल जीरो इसमें वाई कमान क्या आएगा क्या आएगा अगला है 3 प्लस जी इक्वल थ्री तब आ रहे हैं धीरे धीरे अभी कौनो कौनो रंग छुड़ा के आ रहा है कौनो पुतर के आ रहा है लेकिन आ रहे हैं सब धीरे धीरे जग रहे हैं मतलब सो गए थे ना एक बार यह भांग भांग तो नहीं पियो ना लगाए हो वाई कमान क्या आएगा 6 आएगा क्या आएगा 6 वाई क्वल 0 प्लस 6 क्योंकि यह इधर जाएगा जब दूसरी साइड जाता है बराबर के तो क्या होता है हिस प्लस हो जाता ओस कम डूस या इदर माइनस में उधर जाता है तो क्या होता है प्लस हो जाता है है समझे डहीं ही हुरा जैसे एक परकार समझ लीजिये जो लड़कि कया होती गल्स जब अपने घर में रहती है तो सारा काम करती हैं लेकिन जब उनकी साधी हो जाती है अपने सब करेंगे लेकिन वहां जाने के बाद ना ना हम इसको तो कभी काम किये नहीं जिंदगी में है वन पॉइंट टू एक्स प्लस थ्री इक्वाल इसमें और लिखिए और पॉइंट टू अब बताइए कितना आएगा कोसिस करिए कितना आएगा आप लोग कर लेंगे सभी कर लेंगे मुझे पूरा उमीद है क्योंकि यह बिल्कुल चोटी चोटी बातें आप सभी समझ रहें ना तो अब हम चलते हैं दो घात वाले समीकरण पर ठीक रहेगा ना इसको भी बता देते हैं देखिए पॉइंट में है यह एक्स इसके साथ लगा है तो इसको ऐसे ही रहने देंगे इसके साथ में जैसे भी लिखा है बराबर की जगा बराबर 4.2 यह प्लस का 3 इधर जाएगा तो माइनस का 3 हो जाएगा ठीक है अब यह 1.2 एक्स इसको इसमें से घटाएंगे सब्ट्रेक करेंगे आप बताओ कितना आएगा सब्ट्रेक करके भाई कितना आएगा देखिए ये चार रुपया बीस पईसा है ये तीन रुपया है इसमें से घटेगा तो एक रुपया बीस पईसा बचेगा यानि 1.2 एक्स यहां से एक्स बराबर निकालेंगे 1.2 ये बचारा इधर जाएगा 1.2 हो जाएगा हाुत आएगा क्या आएगा नीचे दिख रहा अ नहीं दिख रहा है इधर साइड में लिख लो ये आपस में heck 42 ओं इसमें कैंसल開व जाएगए 2x-3 upon 5 equals 7 अगला लिखिए लिखते जाईए 2x-3 अभी कोई कह रहा है कि मैत पढ़ा रहे हो होम साइन्स पढ़ा रहे हो बच्चवा हो यहां पर सब कुछ चलता है समझ रहे हो न यहां पर मैत भी चलता है होम साइन्स भी चलता है इतिहास भी चलता है और जो चीज आप नहीं सोच चकते हो वो भी चलता है क्योंकि यहां पर पढ़ाया नहीं जाता है यहाँ पर सिखाया जाता है और सिखाने के लिए जो जो करना पड़ता है वो सब करते है यहाँ पर क्या करना है एक्स का बाइलू फाइंड करना है मान निकालना है चलिए तो क्या करेंगे समझना यहां पर हम लिखेंगे 1 देखिए एक चीज़ समझिए अगर तीन बटा चार एफ है और प्लस का वन अपान थिरी है और यह तीन बटा चार है और बराबर का वन अपान थिरी है तो उनों में अंतर है इसमें आएसे क्रास मल्टीपल करते हैं और इसमें अगर आप क्रास मल्टीपल करते हो तब आपको नीचे नीचे का भी गुड़ा करना पड़ता बाद में थिक्का है समझ रहो न यह चीज आपको याद रहना चाहिए तो वैसे यहां क्या करेंगे class multiple करेंगे one का इसमे multiple करेंगे तो यह वैसे कव ऐसे रह जाएगा पांच का साथ में करेंगे तो यह 35 अब यह टू एक्स बराबर यह 35 यह माइनस का इधर जाएगा तो प्लस का तीन हो जाएगा यह अक्स कमान निकालेंगे 35 38 यह जूड़ जाएगा यह दो इधर जाएगा भाग में आ जाएगा यह अक्स कमान 19 आएगा सबसे पहला जवाब आया है क्यूट फिजा खान का नहीं नहीं रभी कुमार उसके पहले हैं प्रियंक ठाकुर जी हैं चूथे पच्छे छटे नंबर पर वह आ जिक है बहुत अच्छे अगर सबको समझ में आया तो बोलिए यस हमें समझ में आ गया यस यस बोलते जाएए इस ऑल आपको समझ में आया क्ब हुआ आया वाया कि ना हीर आया न चलो लिख लेजिए छाप लेजिए आगे बढ़ते हैं आप पढ़ रहे हैं सरल समीकरण, आज का टोपिक है सरल समीकरण, अगला, नेक्स्ट कुष्चन, दिख तो रहा है, मुझे बहुत अच्छे दिख रहा है, सुन्दर दिख रहा है, अगला लिखिए, यहां से यक्स कमान बताओ, चलो जल्दी बताओ, यक्स कमान, दो भाग में बाट देते हैं, जितने भी साथी जुड़े हैं, वो सभी कलास को लाइक जरूर करें, देखिए, आपकी कुछ जिम्मेदारियां हैं, आप उसे समझें, अगर आप करते हैं, तो फिर अच्छा बात हैं, पुन्य होगा, और पुन्य का फल क्या होता है, कल्यूग में धर्ती पर मिल जाता है, जो कि इतने ज्यादा इंसान हो गए, अब आदी हो गई ना, अब भगवान ऊपर पुन्य और पाप का फल नहीं देते हैं, वहाँ पे देहीं नहीं पातें, इतने जद्य जन संख् कि इसका सबसे पहला आंसर पीजा खान का आया है पूजा मौर्या का भी आया है और राजन का भी आया है ठीक है कि दो बटा तीन एक्स ऐसे लिख देंगे कि बराबर कि यह दो उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा समझना यह एक्स ऐसे ही रहेगा दो को ऐसे ही लिख देंगे जैसे है इज्जत्मान सम्मान के साथ अब यह टू अपान थ्री जब इधर जाता है न भी यह यहां गुड़ा में उधर भाग में हो जाता है तो भाग में करके देख लो यह दो बटा आप समझना यह विचर्रा अंकेले है ठीक है अकेले है दूई जो है यह उपर वाला टू के आंकेले है अंसहर में नहीं था और यह विचारे के दोनों जोड़ी में हैं तो अगर ऐसी इस्तिति कहीं बनती है ना साथ ही हो तो यह यक्स बराबर हो जाएगा टू इंटू यह अपान अबी होता है बाबू तो इसका फर्मूला बन जाता है का बन जाता है मालूम है का बन जाता है अब आपान ए ठीक है यह याद रखना यह सुत्र एक प्रकार से अब रिवीजन हो रहा है मुन्ना रिवीजन हो रहा बाबू चलो आज पढ़ाया जा रहा टेस्ट नहीं है यह कट जाएगा तो यक्स कमान के आएगा तीन आएगा एक चीज ध्यान रखना इस तरह पेपर में डबल बराबर नहीं लगाना नहीं मस्टरवा कनफूज हो जा है तुमको इसलिए डबल बराबर नहीं लगाना एरो लगा सकते हो कि अधिक है बात पकी ना आगे बढ़े अभी समझ रहो ना मेरी बात को कि नहीं कि अरे बीज में कम से कम हूं हां बोले जाया करो कुछ लोग बीज में खाना भी खा लेते हैं कुछ चटपटा भी कर रहे कि यह साथ साथ में देखे जा रहे हैं और मैं जूरे यहां चिलाया जा रहा हूं कोई पूछ भी नहीं रहा है कुछ नहीं को सब्सक्राइब करिये हूं सुखिकि कि हम कर हार है और भी नहीं तो फटा चले है कि या सो रहे जाग्ते रहो जैसे वो कहीं मैंने सुना था जागते रहो जागते रहो अच्छा वो किसी मूवी में सुना था कहीं सुना था जागते रहो तो ऐसे आप लोग जागते रहो भई नहीं तो कल से हम यहीं पे यह साउन रिकार्ड करके रख देंगे बीच बीच में बोलता रहेगा जागते रहो जागते रहो को जाने फिर आगे बढ़े कि हां हां हुँँ हां कर रहे हैं चलो ठीक है जा रहे हो इसका मतलब सब्सक्राइब है जा ठीक है तो थ्री प्लस फॉर एक्स प्री प्लस फॉर एक्स इक्वाल एक्स प्लस नाइन इसमें बताओ एक्स कमान वाच मैंन का टालाग है अच्छा अब मुझे नहीं पता था आप लोगों को एक ज्यान की बात बताएं ना आप लोग किसी भी धरम किसी भी समुदाय से हो लेकिन गीता का उपदेश जरूर देखा करें यूटूब पर ठीक है मन देखा था जो लोग भरमित हो रहें बिचली थो रहें अपने मार्ग से उनके लिए फायदेमंद रहेगा समझ रहे हो ना अब मैं आपको कमंडर लेके सन्यासी बनने को नहीं बोल रहा हूं जो कुछ कर रहे हूं वो करते रहो जिंदगी में छोड़ो मत कुछ लेकिन उसे देखो जर आया है सुप्रिया जी ने बताया अमरिता भारती बहुत अच्छे ठीक है तो यह थ्री प्लस फोर एक्स लेकिन मैं पूरा-पूरा क्यूं लिखूं हमें क्या करना एक्स कमान निकालना है नो तो ठीक है पहले लिखेंगे इक्वल यह भी गड़वड़ है देखिए इसमें दो तरह के पद है ठीक है एक तो यह बरियेबल के साथ में है और एक अलग-अलग एक कंस्टेंट है तो जितने बरियेबल वाले हैं उनको इकठा कर लेंगे यानि यह फोर एक्स और यह यक्स इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा पीच में बराबर कें ने बराबर और नो जैसे एब ऐसे रहेगा अं पुस्टेंट है अब यह तीन इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा देखो है थोड़ा एरेंजिमेंट हुआ न सही हुआ अब इसमें से घड जाएगा तो तीन एक्स आएगा और इसमें से घड जाएगा तो 6 आएगा अब इसे थोड़ा यजत के साथ लिख़ेतो कि दो आहेगा है humanities यह जो सब का नाम ले लेके गुड इबनिंग कर रही ना पढ़ बढ़लो नहीं ते गुड इबनिंग काम नहीं आएगा पहलो जाबून न ते बोल बोन करें सब हिसी वहीं है को कि वसे वाकाई में लड़की यह बहुत बोलती मानना पढ़ेगा craft कलासमें पढ़ते थे हम लोग तो बन-बन-बन-बन बन बन-बन-बन बोलती रहती थी ओर यह कलास में पढा रहें तो यहां फिसार हमối बोल रहें नहीं बोल पा रहे हैं पता नहीं वह बढ़ बढ़ा रही कि मुझ बंद करके वैठी अरे कुछ देर तो सांत रहिए कि खाने में बकरियां जैसे अर्दम कुछ ने कुछ चबाते रहो जो मिल जाएं बोलने में उससे भी आगे कि चलो आगे लिखो एपान सेबन प्लस वन इक्वल टू इसमें वाई कमान क्या एगा अब देखो अगर हम नहीं बोलेंगे न तो फिर अब बोसने आ रहे नहीं तो कवता में नहीं बोलूं ख़ड़ रहें कि इसका जबाब दीजिए पहले बताइए नहीं बोलेंगे चकोटी यह काटेंगे जो आगे बढ़ेंगे है ना हां तो मैं यह बोलता हूं हूं हां बोलते रहो जो मैं कुश्चन का अंसर पूंछ हूं यह नहीं कि पृतिया का कर रही है सुपर्यवन आए एक निन आए इसकूल गए एक नहीं गए रंग लगाए एक नहीं लगाए यह सम्मत पूछा कर रहे हो कि नहीं केवल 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 हां हूं बोलिए अंसर का जबाब दीजिए बस इतने बोलिए यहां पर देखिए कैसे क्या करेंगे समझ यह यह वाई के समझ रहे होगा नहीं अब यह वाई अपान सेबन इक्वल वन क्रास मल्टीपल हो जाएगा तो कितना आएगा तिर्षा गुड़ा हो जाएगा तो वाई का मन साथ आएगा से बनाएगा यह कोई तो सेबन आपान वाई बता रहा है अब इसको मैं मिटाता हूं इधर साइड में वैसे उमीद है कि आप लोग अब सीख गए है इसमें कुछ बताना नहीं कुछ नया पढ़ाया जाए क्या लेकिन मुसीबत यह है ना कि आपके जो सिलेबस है पाठिकरम है डियलेड वालों में यह बहुत हाइप हाई नहीं है छोटा-छोटा समी करन है इसलिए मैं ज्यादा बड़ा नहीं पढ़ा रहा हूं हूं समझ रहा हूं यह जो हूं हां लोग बोल रहे हैं इससे मुझे चीज और रहा रहा है अगर आप किसी को खूब सारा मैसेज करते हैं खूब सारा अपनी सारी बातें सारी फिलिंग सारी कुछ बताते हैं भेजते रहते हैं और वह 10-20 मेसेज के बाद एक बार हूं बोल दिया या अच्छा बोल दिया तो आप समझ लीजिए कि आपकी सारी कहानी उससे समझ में नहीं आ रही या पसंद नहीं आ रही यह चीज याद रखिए का बड़े अनुवहों के साथ बता र इसमें क्या करना है गुड़नखंड करना है अब बताएए इनका फैक्टर कर लेंगे आप लोग यह अलग है यह अलग है बिल्कुल अलग है इसको एक आद दो बता देता हूं फिर आप लोग करते रहिएगा क्योंकि इसको बताते बताते मैं खुद उप गया अच्छा नहीं लग रहाए इतना सारा कितना हल करवाएं इसमें क्या होता जो बीच वाला पद होता उसको दो भाग में तोड़ा जाता है ठीक है बीच वाले पद को दो भाग में तोलते हैं और फिर इस तरह से निकालते हैं देखिए यह 5 है न और यह 6 है तो यह 5 को हम ऐसे लिखेंगे प्यार से और 6 को भी वैसे ही लिखेंगे अब हम कोई दो ऐसी गिंती पकलते हैं खोजते हैं जो इधर वाली है न वो गुड़ा करने पर आएगी यानि जिनको गुड़ा कर दें तो 6 आ जाए और जोड़ दें तो 5 आ जाए यह हमें खुद से सोचना पलता है बताए कोई दो गिंती जिनको गुड़ा कर दें तो 6 आ ज होता है ना तो यह बाई उपर मत गिरे यार वैसे अभी कारला पहले से हूं कि देखो यह यक्स का स्कॉयर प्लस पांच की जगा पर हम लिख सकते हैं तीन दन दो और यह यक्स बाहर से ऐसे रहेगा छे ऐसे लिख दिया जाएगा ठीक है बराबर की जगा बराबर यक्स का स्कॉयर और यह प्लस तीन का एक्स में गुड़ा होगा तो तीन एक्स और धन दो का एक्स में गुड़ा होगा तो दो एक्स और यह धन छे इसमें क्या करते हैं यक्स कामन हो जाएगा तो यक्स प्लस थ्री बचेगा और फिर इसमें दो कामन हो जाएगा तो यक्स प्लस तीन बचेगा यानि फाइनल में क्या होगा यह यक्स प्लस तीन और यक्स प्लस टू एक आंसर आएगा आप लोग मुझे यह बताओ भाई साहब कि नमबर थार्टी एट इसके कितने फैक्टर हो सकते हैं मतलब अपवर तक इपाली विश्कर्मा जीु गुदिबनिंग आपका कमेंट आ रहा है मनोज महतो अरभी कुमार और धवन राज्या अनीता पीहू रुची मनोज चंदन तुरजिध जी आपका भी कमेंट आ रहा है पूनम थाकुर जी आपका 气रार quest सबका कमेंट आ रहा है जब आप दीजिये फटा-फटा आगे बढ़ते हैं यह पानी है बाई कुछ और नहीं है आई देने टी पूछ रहा था कि आप क्या पी रहें अच्छा पानी पी रहें इसलिए कहरें नीद आ रही है थोड़ा बहुत लग तो रहा है अंदर से है अहसास की नीद आने वो चाह है था एक चाहिए थी कलास में पहले चलते हैं फिलहाल नीचे नंबर दिए उनपने से बात करना एक ललाश के लाउट में हम अपना सब्णक्रिंगे अप लोसी सब करिएगगा लेकिन आप Dhia अभी उसके लिए सथी अगर आप ऑबर्तक की बात करें तो वो नंबर इसका अपवर तक होगी जिसमें से इसमें भाग करने पर सेस्फल 0 आए तो जैसे अगर हम 1 से इसमें भाग करेंगे तो सेस्फल 0 आएगा 2 से भाग करेंगे तब भी 0 आएगा और एक नंबर और होगा जिसे बोलते हैं 19 और एक नमबर और बेचरा है वो है 38 यह आप सबको पता है न इसमें किसी को कोई डाउट नहीं नहीं पूजा मौर्रा जी आपका सही है लेकिन पूरा सही नहीं अधूरा है ठीक है तो मुख्यता हमारा जो आज टॉपिक है वो अपवर्तक तो नहीं है लेकिन रिवीजन हो र कि यह देखर है वो पता नहीं कहां से फोन साइलेंड नहीं किया यह सब राद विराद दिन हाट पड़ें एकदम से आज मैं इनका उठाई लेता हूं कि अपको बोलने में सरम लग रही तो रखिये अब ऐसे भी फोन नहीं उठना था इतना रात में चलो अब दुबारा न कि आई यह कि 4040 इसके कितने अपवर्ता को सकते हैं आप लोग कोशिस करिए तब हम आप बात करते हैं में टॉपिक पर संख्या 10 18 और 20 का LCM गुड़न खंड विधी से कौन सा विधी से गुड़न खंड विधी यानि फैक्टर मेथड से एक बात मैं आपको और याद दिला दूँ ये कलास सिर्फ उनके लिए होती है जिनको मैथ में कुछ भी नहीं आता है या उनको मैथ बहुत कम आती है अगर आपको मैथ आती है यानि गड़ित आपको आती है ठीक ठाक तो ये कलास आपके लिए नहीं है यहां पर अपना टाइम बेस्ट ना करें नहीं तो आप हमको गरी आएंगे हम आपको गरी आएंगे तो फायदेका होगा हम जला होना वैसे तो आम नहीं गरी आएंगे फिलहाल हम अच्छे बच्चे अब इनका फैक्टर मेठेट से किस तरह से हम लोग लसी हम निकालेंगे क्रिफना सिंग ने जब आप दिया है भाई बहुत अच्छे क्रिफना 122410 बहुत अच्छे बेरी गुड किसी का नाम लेके कोई कमेंट ना करें मिश्टर असो कुमार तुम्हें लाइस्ट वार्निं यह जिसे कहते हैं ब्लॉक कर दिया जाता है कि कोई किसी का नाम नहीं लेगा आप नंबर लेते हैं एक-एक इनके फैक्टर करेंगे यहां साइड में इधर ही कर देते हैं तेन एट्टीन ट्वंटी आप लोग इनका कर सकते हैं कर सकते हैं इनका की नहीं बोलो आईए मैं बात करता हूं पहले तो अगर हम मोटा-मोटा बात करें इनके लसीम की तो वह कौन सा नंबर होगा जिनका लसीम जो है एक मिनट भाई रूग जाये इसे बलकरो कर वहां का गए सव हाईक नहीं आई उसी आप मोडरेटर है ना इनको यह आसोक कुमार को बलख करें इनके कामेंट पे किलिक करके एक मिनट देखिया और आगे इसमें कुछ और भी चेंजिंग कर देते हैं कि इनके फैक्टर करेंगे तो टू इंटू फाइब होगा कि इनके फैक्टर करेंगे तो क्या होगा टू फ्री और थ्री ठिक है समझते जाईए इनके फैक्टर करें तो क्या होगा क्या रहा है विप इंटू 5 कि फाइब कराद देखिये जाब वह कि के दो से अधिक नंबर है और उनका गुडन ख़ंद बिधी से अगार एल्सइम हो रहा है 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 खम कोड़न खंद को पहले देखेंगे कि कोई डिजिट तीनों में अा मकॉमण है देख लिजिए वह ड़ तू ऑन जार्टा क्रूं कि तू देखिंगे दोनों में टीनों में कॉमन है य। इस क्रेम वाले सिरीज से एक 59 003 यहां पर लिख लेंगे अब देखेंगे कि कोई digit 2 में common है क्या हाँ 2 में common है वो कौन है 5 तो इस 5 की स्रीज से यहां लिख लेंगे अब देखेंगे क्या कोई 2 ऐसा number है जो और भी कहीं common है बोल यह यह कोई ऐसा number है दिख रहा है यह आपको नहीं है न यानि अब जो बच रहे हैं लाइस्ट में उनको भी लिख लिया जाता है यहीं तो उस दिन बताया था लेकिन पता नहीं क्यों उस दिन यह गड़ बड़ जा रहा था आप लोग यह बताओ करके कितना आएगा लस्यम इस तरह से सही है कि नहीं करिए मैं इधर साइड में कमेंट देख रहा हूं आप लोगों का कितना आएगा कितना आएगा भाई करके देखो इसको multiple कर लो मैं इनका LCM एक साथ में करके दिखा देता हूं यहां पर कितना आएगा 10, 18, 20 देखें LCM वो गिंती होती है जिसमें इन तीनों से भाग दिया जाए तो पूरी तरह से कट जाए मतलब 0, 6 फल आए ठीक है मतलब 0, 6 फल आए पूरी तरह से कट जाए 60 60 नहीं हो सकता है 60 नहीं हो सकता है क्योंकि वो 18 फे नहीं कटेगा 18 से भी करना चाहिए बड़ी अजीब टाइब की नंबर होगी वो 60 वाट नहीं होगा चलिए इसको देख लेते हैं पहले 2, 5, 10 2, 9, 18 यह 10 आएगा फिर 2 से काटेंगे 2, 5, 10 3 से आप इसे काट सकते हैं तो 5 ऐसे रहेगा 3, 5 फिर फिर 3 से तो यह 5 ऐसे रहेगा फिर से 5 से 2, 2, 4, 3, 12 12, 3, 36 36 का 5 में गुड़ा करेंगे कितना होगा पता है आपको यह 5, 35, 15, 3, 18 180 का अंसर आएगा सही जबाब है 180 हाँ 2 का जोड़ा बन रहा है यहाँ पर कोई कहरा लेकिन यह एक है डिजिट में है तो यह एक है में जोड़ा नहीं बनता है भाईया किसी की साधी भया अपने घर में नहीं हो जाती है समझ रहो बस ऐसे समझे लो तुम यह अलग-अलग होना चाहिए जोड़ा एक इस नंबर से है तो एक इस नंबर से होना चाहिए ऐसा नहीं एक के में हो जाए नहीं उसका जोड़ा नहीं बन रहा है समझ रहा है ना इनका गुड़ा कर लो दो दूना चार दूना आठ तिरिक चौबीस यहां पर कुछ गड़बर लग रहा है मुझे फिर क्या दो पंचे दस अधूना बीस कि पीस तियाई कितना हो जाएगा साथ साथ तरिक 180 साही तो है एक 180 आ रहा है तो को समझ में आया हम उमेश गुपता जी ठीक है बहुत अच्छे तो इस तरह से आप लोग क्या करेंगे दो अंकों से अगर अधिक हैं तब उनका भी-lcm कर लेंगे इसे गुड़न खंड विदी बोलते हैं इसे भाग विदी इधर वाला अप लोग बते हे कौन सा विद atrav ज्यादा आसान है गुडन कंडा वाला आसान है या भाग विदी आसान है हम प्टा प्लिख लीजिए देखिए LCM वो गिंती होती है जिसमें दी गई संख्याओं से भाग देने पर पूरी तरह से कड़ जा जीरो सेस्पल आपको एक बात बताना चाहते हैं फर्स समेश्टर का जो कोर्स खतम हो गया है तो हमारी कोशिस है कि आप कुछ और भी समेश्टर वालों को पढ़ाया तो क्या किया जाए पताई ये बहुत ही एकड़म लो लेबल का मैथमेटिक सब्सक्राइब करवाथे कुछ लोग हमारे जो परिचे वाले देखते हैं वह हमें बहुत बोलते हैं कि ये का वेसा जोड़ गटाना बताता रहता है हार समय यही बताता रहता है मतलब कुछ आता कि रहेगा ना बहुंसे चात्र यूपी पुलिस और यूपी असाई की क्लास वगरा चाहते हैं क्योंकि उनको बड़े-बड़े विग्यापन दिख रहे हैं कि आने वाले हैं तो कुछ अलग कि चलेगा तो ठीक रहाएगा ना कि अगे चले कि आप लोग मुझे मालूम है यह सब आ रहा है आप लोगों को फालतू का बात चीत नहीं चलो कि 25 60 और 75 का गुड़न खंड बिदी से LCM बताईए कि इतने लोग कर लेंगे बहिया कि रिफना सिंग ठीक है बहुत अच्छे मोनिका यादो जी रादे रादे हो ली तो हो गई ख़दम पूजा मौर्या देखिए स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं अगर आपको कोई आलक से हल्प चाहिए तो उन पर कंटक्ट करिए या फिर आप PBR स्टेडी एप डाउनलोड करके बिल्कुल जीरो लेबल से मैं सीख सकती है अच्छे से ढंग से आगे बढ़ें इनके पहले फैक्टर करिए 25 के फैक्टर करेंगे तो 5 इंटू 5 आएगा और फैक्टर करना मैं आपको पहले सिखा चुका हूं काठ के व्यक्क्र करेंगे क्या होगा दो मिर दो अच्ओं presence करोगे तीसा आएगा फिर दुबारा दुसके बांठा करो गें पंद्रा आएगा फिर तीन हो जा lots जाएगा और फिर और भी फांच होगा ये पांच पांच से काटेंगे तो पचम पचीस कुछ गड़ बढ़ जा रहा मुझे लग रहे हैं यह तीन से भी तो कट सकता है कि दीन पच्छे पंदरा पच्छे पच्छत्तर चंदन राजपूत जी आरा समझ में हो जायागा ना कितना अंसार आया कोई बताया नहीं कि अब देखें इनके पएर देखते हैं कहां मनं भेले को अब लासे में उनंको अगर कोई दो डिजिट दो में भी कामन होता है न तो उसको भी बना लिया जाता है चाहे वह जहां से हो उसी तरह यह तीन का भी हो रहा है ठीक है तो अब हमें हाँ लिखेंगे यह यह वैसे तिने अलाग अलग बनाना चाहिए यह पांच-पांच के जो समय पेर उनको बनाया गया था वह ऐसे गोला-गोला इनको ऐसे बना लो इनको तिर्भूज रूप में बना लो ठीक है यह अलग-अलग तोड़े लगने चाहिए देखो गोला गोला वाले का भहिया कितना जोडा बना एक थी बनाये न एक 5 इसमें से हो गया ये किये वर्ग वाले से 5 हो गया ये किये 3 हो गया इसमें से पाकी जो दो बच रहे थे ये दोनों इनको भी ऐसे लिख लिया रवी कुमार 450 हा रहा है सोबित कुमार असो कुमार पंकज निखिल विमलेस राजीव कृष्णा सिंग बहुत अच्छे बेरे गुड पचम 25 तियां 75 75 का चार में गुड़ा कर लिजिए चरपंचे 20 चार सते 28 28 दो तीस क्यों भई आमारे गड़बड जा रहा है का चोटा से चोटा गिंती होगी यह चार सो पचास बता रहें क्यूं जब तीन सो हो सकता है तो चार सो पचास क्यूं जाएगा तीन सो आ रहा है तो यह चार सो पचास हो साड़े चार सो काहे को बता रहे हो भई लसी एम मतलब लीश्ट कामन मल्टीपल होता है चोटे फे चोटा गिंती होनी चाहिए बताओ यह मल्टीपल होगरा सही है कहीं गड़बड है करके देखो लसी एम का मतलब इन तीनों डिजिट से वह पूरी तरह कट सके बस तो बाई सिंपल सी बात है अगर तीन सो आता है तो सही है क्यों क्योंकि बीस से पचीज से भाग करेंगे तीन सो कट जाएगा राम से पहले न तुम्हीं बताई थी 400-ben i without horror रह भी कहा रहे गया ठौण रहे गया कहाँ हवा में जा रहे का तो हुंआ यह दो बार पांच था यहां पेता यहां पे दो बार ठाना तो समझ यह जोल़का जॉड़ा बना है इसमें से तीन निकाला कऊंच बचायाक ध्यान नहीं दिर दिये चाप लीजिए फटा फट चाप लीजिए भाई सीख सीखा सुकला कि एक पांच रहा गया कहां रहा गया अरे मेरा तो दिमाग पागल हो जागे इन लोग के पीछे चलो ठीक है गलत हो जाएगा ना कि अगर आप पतनि कहां रहा गया इन लोग के क्या बशाए इधर समझलो उदर दीख रहा आगे दिख रहा है यहाँ जाओ इधर देख लो इधर अगर हम भाग विदी से करके दिखा दें तब भी तो वही आएगा भागविदी से कर लिजिए देखिए अगर इनको हम पांच से काटेंगे सबसे पहले तो पचम 25 क्योंकि हमें जल्दी निकालना है तो हम बेसिक रूल फालो नहीं करेंगे नहीं बेसिक करेंगे तो दो-दो से काटेंगे पहले धेर बार इसके बाद फिर फिर क्या करेंगे चलिए निकाल के दिखाई देता हूं इसको मिटा देता हूं फिर मैं करता हूं इदर साइड में जगा कम है इनका एलसीम 300 आ रहा है गुडण खंड भी दी से भाग भी दी से भी कर देता हूं पचीस साथ पचात्तर हूं चलिए इनको पहले दो से काटेंगे क्योंकि ये पचीस तो दो से कटेंगा नहीं ये तीस हा जाएगा ये पचात्तर फिर दो से काटेंगे ये पचीस ये पंदरा हो जाएगा ये पचात्तर अब देखिए ये तीन से डिबाइड हो सकता है बोलो हो सकता है कि नहीं हां भई फालतू कमेंट वाले को बला करते जाएए आप लोग जो माडरेटर लोग हैं तीन से देखो पचीस कटेंगा नहीं इन पचे दरा और ये तीन दोन अच्छाह तीन पचे बंदरा जAD util कि या करेंगे 925 जो से कटिए कटे गाए इब और जो में उसरे हैड करने कर देंगे तो पर्ममदेंट हो जाएगे फिर कभी कमेंट नहीं कर पाएगा जिन्दगी मेंत चले आगे बढ़े ओके थोड़ा सा रूख करना भाई चल तो रहा है क्लियर न एक मिनट एक मिनट मुझे कमेंट देखने दीजिए कुछ यह निबेदन करने वाले नहीं है यह इंसान नहीं है यह इंसान है नहीं नीचे लिखिये LCM दो गुड़ा दो गुड़ा तीन गुड़ा पांच गुड़ा पांच दो दुना चार तीयां बारा पंचे साथ साथ पंचे कितना आएगा 300 इसमें भी तो 300 आ रहा है न हुँ आ रहा है न चलिए मिटाएं तो ठीक है आप लोग कर लीजिएगा आप लोग अपवर्थ जानते हैं कि नहीं अपवर्थ है जैसे मैं बोलूँ कि फोर का कोई पांच अपवर्थ बताईए यह वाला यह अपवर्थ यानि मल्टिपल अगर इंगलिस ना बोलें तो यह थोड़ा कठीन है वर्ड होर यानि चार चार के कोई निमलिखित मतलब चार अपवर्थ बताईए कोई भी आप बता सकते हैं अच्छा कोई यह बता सकता है कोई यह बता सकता है कि अपवर्थ की संख्या कितना हो सकती है मतलब किसी भी नंबर के कितने अपवर्थ हो सकते हैं बताईए आप ऐसे समझ लो कि आप वर्त जो है ना इच्छाएं होती इंसान की आप कहो कि किसी इंसान की कितनी इच्छा है मतलब कुछ भी मिले अगर आपको जैसे किसी को पैसा रुपया की इच्छा है सुख सुविधा और खाने पीने की कपड़ा सोक सिंगार जो भी चीजे हैं तो इंसान से चलता पहले वो बाईक की कि मतलब गुजारिस करता है सोचता है कि अच्छा रहा है कि वाइक मिलने के बाद कार की हां कार के बाद भी और अच्छी अच्छी कार उसके बाद डारेक्ट प्लेन आप रोटब नहीं मजा आ रही को अनंत होती है ना वैसे जो अपवर्थ होते हैं वो कितने होते हैं देखिए सीखा सुकला ने बताया फोर एट ट्वेल ठीक है अनलिम्टेट तो अगर हम फोर के सभी अपवर्थ लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं बताये अच्छा 19 का कोई 5 अपवर्थ लिखिए पांच अपवर्थ बताये अपवर्थ का मतलब होता पहाड़ा मान लो मल्टीपल यानि उसका टेबल अब जिन लोग को पहाड़ा आता ही नहीं उन लोग के लिए मुसीबत है और आपके परिक्षा में जो समस्टर वाले चात्र है उनके आ सकता है पूछा जा सकता है इस बात को याद रखना अपवर्थ आप से पूछा जा सक डाट डाट कुछ भी ऐसे 19 का कुछ भी लिख सकते हो मैंने चार ही पूछा है हाँ फिव्टी सेबन ज़रूरी नहीं कि आप सीरियल से ही लिखो कहीं से भी लिख सकते हो क्योंकि सिर्फ चार पूछा गया था ओनली फॉर पूछा गया था ना कि करते हैं जोलरऑन से थे की कह समझ रहें आप लोग तो कुछ भी आप लिख सकते हों कि 120 भी लिख सकते हु कौई गड़ नहीं क है आप लोग अपवर्त और आप वर्थक में अंतर समझुन हीड़ न Bana हाँ अच्छा समझ गए हो तो बहिया इनके अपवर्तक बतादो चार के अपवर्तक कि बताई यह कि देखिए इनके अपवर्तक का मतलब यह है कि जिन जिन संख्याओं से यह फोर कंपलेटली डिवाइड होगा वह अपवर्तक होंगे कि लेकिन जो जो संख्याओं फोर से डिवाइड होंगी वह अपवर्त होंगी कि समझ रहे हो ना हां समझ गए ना यहनि जो आपको पढ़ाएगा वह आपका टीचर होगा गुरू होगा और जो गूरू से पढ़ेगा वह क्या होगा चात्र होगा इस्टूडेंट होगा अन्य यहीं तो होगा हमारे समझ से समझ गए ना जम सेथ सा कुछ समझ में आ रहा थोड़ा बहुत प्रियंका खोसबूरा थोड़ हम ठीक है आईए इसके वन टू और फोर हो सकते बस थीने होंगे तीन से जादा नहीं होंगे इनकी संक्या लिमिटेड होती है इनकी संक्या लिमिटेड होती है यह अनलिम्टे कुछ नया बचा है नहीं इसमें क्या करवाओं में कुछ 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 नया बचा नहीं है तो क्या क्या करवाया जाए हाँ चलिए वो बताइए एक और बताइए रिवीजन में तो बहुत कुछ हो सकता है आप भाज्य संक्या जानते हो ना आप लोग और भाज्य जानते हो तो यह बताव वहिया साठ से लेकर के पचात्तर के बीच कौन-कौन सी अभाज्य संक्या है कुछ लोग कन्फ्यूजन में आ जाते हैं काट से पचात्तर के बीच कितनी अभाज्य संक्या है देखिया अरेस अगरवाल की आपकी डीअलट की भी मुखाती है न हो सकता है आप लोग के पास ना वह बहुत पहले पूरानी आती थी मैंने रखा है उसमें क्या है ना जीतना भी इसमें है ऑस और जमी आपका एज़ वाला कुश्चन नहीं रहाटीन तो जो सिलेभस में है है वही तो पढ़ाएंगे किसी को कुछ समझ में आ रहा है कि नहीं यार यह कुछ ऐसे नालायक टाइप के जुड़ जाते हैं जो बहुत डिश्टरब खर देते हैं कमेंट में कि इसको हाइड करिए पर्मनेंट हाइड करिए जो फाल तू कमेंट करें उसको समझाइए मत कि बिने नमानत जलत जड़ गए तीन दिन बीट वही हाल है इनकी यह बिने नहीं मानते भाई या निवेदन से मानने वाले हैं नहीं चलिए अब आगे बात करते हैं इसमें मैंने कहा कि 60-75 के बीच कितनी अभाजे संख्याएं हैं तो वह आपका 61 हो सकता है 61 हो सकता है न क्यों 61 किसी से कटेगा क्या नहीं 63 कट जाएगा 3 से तो 63 नहीं होगा याद रखना 67 हो जाएगा 69 भी नहीं होगा परीती किरियसन गलत है आपका 69 थिरी से डिबाइड है ठीक है तो 71 और 73 भी हो जाएगा हमें लगता है इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन है कोई नंबर है जो डिबाइड हो सकता है क्या प्रिया कुमारी असोक कुमार वन्सिका कुस्वाहा ठीक है आपका मूँ बना रही जो गलत बताई तो कि यानि 60 से लेकर 75 के बीच में जो संख्याय अभाज्य हैं वो किवल चार संख्याय है इसमें बढ़ा कन्फ्यूजन होता है लोगों को फिप्टी सेबन को लोग अभाज्य बता देते हैं यानि जो संख्याय बिसम हैं यह कहते हैं कि वही अभाज्य हैं असा लगता है कभी-कभी हम लोग को लेकिन जो हमें लगता है वो होता नहीं अक्सर कि समझ रहे हो ना जो होता है वो लगता नहीं उस दिन आप लोगों को बताया था ना कि एक कहानी बताने वाले हैं याद है तभी कोग नहीं अक्सर लोगों को पता होगा न वो वो बताएंगे तब आपको मालूम चलेगा कि जो लगता है वो होता नहीं चलिए एक और बताइए 75 से लेकर 100 तक इसके बीच कितनी अभाजय संख्या हैं जो दिखता है वो होता नहीं और जो होता है वो दिखता नहीं कब से बेट कर रहे हैं कहानी का इंतजार करने का मज़ाई कुछ और होता है अगर इंतजार अच्छी चीज़ का हो रहा है तो चलिए कि देखो देखो सब पढ़ाई छोड के अब कहानी वताओ कहानी जई नहीं नहीं कहानी नहीं वह दख वाली कहानी नहीं सुक्य वह बिन्हीं य हूँ सी अक ऐसी स्टोरी जो आपको बहुत अधिसका उद्देश है उसका अनी को सुनने के बाद आपको लगेगा कि ही पोल रहा है अबी तो लग रहा हो गया है कि आ है इसमें आते हैं है कि अधिक है यहां पर अभी लाश्ट में बता देंगे पक्का बता देंगे ठीक है इसमें अगर बात करें कौन-कौन से अंख है अभाज्य है तो 77 तो है नहीं भाईया कि 77 तो है नहीं 77 अभाज्य नहीं है 11 से डिवाइड हो जाएगी 7 से हो जाएगी यह क्या नाव इनका प्रियंका यह 77 बतारी गलत है जो भी 77 को सामिल के उसका गलत कि 79 हो जाएगा मुझे लग रहा है अगर किसी से ना कट जाए तो यह हो जाएगा कि 80 81 भी नहीं होगा 83 हो सकता है सायद कि याद दिलाना अगर कोई किसी सी डिवाइड हो रहा है तो मुझे नहीं लगता कटेगा कि अ तीन दूना छे दो बचे का तेइस नहीं कटेगा ना भाई यह 75 से सुरू करना है सो तक यह 75 के पीछे का नहीं देखना है कि 12 में कहते थे अच्छा चलो अब 84 85 86 87 भी हो जाएगा मुझे लगता है क्या नहीं कि 87 जो है यह भाज्य संख्या है यह बाज्य नहीं है क्या है यह यह बाज्य संख्या बाज्य नहीं कि 88 89 89 है कि 89 उस काहानी को सुनने के बाद लड़कियां हमको गर्याएंगी और लड़के खुश हो जाएंगे बस इतना जान लो अब फिर भी सुनना चाहते हो तो बोल देना हाँ कि इसलिए नहीं सुना रहा हूं क्योंकि इसमें लड़कियों कि अधिकता लड़के कम हैं 90 91 92 93 93 भी नहीं होगा 94 95 96 97 वहीं बहुत कम संख्याएं हैं अभाज्य जैसे संख्याएं अभाज्य में कम है ना उसी तरह से दुनिया में इमांदार और उफादार लोगों की भी कमी है समझ रहो ना आप देखो 75 से लेकर 100 तक अभाज्य संख्याएं कितनी मिली इसी तरह से इस दुनिया में इमांदार और वफादार और सच्चे लोगों की कमी है क्योंकि वह क्या होते हैं अभाज्य होते हैं प्राइम होते हैं जैसे मैं हूं तो क्या लग रहा है तुम लोगों को ऐसे गड़बर ठीक है 98 99 100 वस खतम 93 मैंने लिखा भी तो नहीं है 93 कट जाएगा कुछ लोग कन्फ्यूजन होते हैं कुछ लोग कन्फ्यूजन में रहते हैं 93 के बैया ओ 93 ये उसी तरह से है ऐसे समझ लो जो लोग देखने में बड़े सीधे साधे लगते हैं बोले बाले लगते हैं वह मासूम चेहरा और आगे क्या बोलते हैं निगाएं फरी भी सुने ओना ये का ना पाएं बहुत पहले मैं सुना करता था कभी कभी तो ये उस तरह से समझ रहे हो वैसे ये नंबर भी है जो देखने में तो अभाज लगता है लेकिन होता नहीं समझ रहे हो ना देखने में सुनने में सोचने में ये लगता है कि अभाज है लेकिन ये होता नहीं मतलब बड़े छुपे रुस्तम होते हैं ये आबाध्जे संख्याएं हैं, बताओ जान जाते हैं कि नहीं न, जान जाते हैं न, जैसे कोई देखेगा या कहीं आएंगी तो हमें नजर में लगेगा ये आभाध्जे, लगता है न, लेकिन होता जैसे नंबर हें जो भुल्कुल खुलिम खुल्ला सब जानते हैं कि वह भाजे नहीं है जैसे मानलो यहां पर मैंने 90 लिख दिया 98 लिख दिया 94 लिख दें को सब जानते हैं फेमस हैं यह मैं बहुत बड़ी बात बोल रहा हूं गलत नहीं बोल रहा हूं आप लोग समझें तो इसमें और भी नंबर हैं और भी नंबर हैं कौन से जैसे 77 को कुछ लोग लिख रहे थे यह भी लगता है वैसे लेकिन है नहीं समझ रहें कि नहीं तो इससे आप लोग एक और भी चीज सीख जाएंगे कि तांप की तरह होते हैं कि चलते हैं फिर आज के लिए बस इतना ही बहुत-बहुत धन्यवाद कहीं कोई मिलेगा मुझे मिलवा देना है काठी चलो ठीक है यह जो लोग पूछ रहे हैं तो उनको बताऊंगा भाई कहां है अभी है नहीं तो कहां से बताऊं तो आप लोगों को एक बात बताएं में मत क्वारी है तो निचे दीए घयार नंबरों पर कांटेग्ट करें और जो लोक कहते हैं कि कम कांफी है रान परिशां कर देते हैं हमारे साथिओं लोगों को दो बाचीत करते हैं उनधे निबेदन है यह नंबर देर रहा हूं conf 넌 त पर इसका रिप्लाइए अक्सर मैं ही करता हूं ठीक है 94-95-338-37 लेकिन निबेदन है कि इस पर फोन काल या मैसेज मतलब दारेक्ट ना करें और सिर्फ और सिर्फ मैसेज करें मैं रिप्लाइए कर दूंगा ठीक है लेकिन सिर्फ पढ़ाई वाली अगर कुछ भी कहना है इसका रिप्लाइए मैं खुद ही करता हूं लेकिन कोई वीडियो काल या फोन काल नहीं करेगा फाल्दुक मैसेज नहीं करेगा या आप से निबेदन ठीक है अब तक म मैं जल्दी से रिप्लाइए नहीं करता हूं तो आप लोग हैरानना हुआ करें ठीक है इस पर मैसेज कर सकते हैं बाकी सामाने जनकारी के लिए जो नंबर नीचे चल रहें उन पर आप कांटेक्ट करिए कभी भी किसी भी समय आपको रिप्लाइए मिलेगा हमारे तीन मित्र लोग लगे रहते हैं आपके काम के लिए बहुत बहुत धन्यवाइए